नवस्कार दोस्तों तो चलिए आज से हम लोग शुरू करने बाले हैं MP special के बारे में मद्धपेदेश सामान ग्यान के बारे में याद रखिए जो मद्धपेदेश का portion है किसी भी परिच्छा में फिर चाहे वो MPPSC हो फिर SI हो MPSI पुलिस बर्गतीनों कोई भी परिच्छा हो जो MP का portion है इससे वो कबर हो जाएगा ठीक है याद रखिए पूरा कबर हो जाएगा ठीक चलिए तो हम लोग विसाय सूची देख लेते हैं कि पढ़ेंगे क्या क्या तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मद्धपेदेश का सामा एक पईच्य देखेंगे ठीक है फिर बात करेंगे राज उन्नर गठन की बारे में फिर हम लोग देखेंगे संभाग एवं जिले वारत दिन संभागों को देखेंगे और सभी जिलों को देखेंगे हम लोग ठीक है डीपली से फिर जनांगी की परिदिस देखेंगे हम प्रेंग के बारे में फिर हम लोग देखेंगे जल संसाधन घो भोडनी घाटी परियोजना संब्रेंगे कि तत्त पर लॊंब्धिए देखेंगे और रूज्ण। थिए ayrू संसाधन गीडनेर। थैंवन THEC beautiful fár करेंगे किर्सी परिदिस से एवं पसू धन के बारे में फिर बात करेंगे बन संपदा एवं बन नजीब के बारे में राश्टी उद्यान एवं अभ्यारनों के बारे में बात करेंगे अभ्यारन फिर खनिस संपदा देखेंगे यह सभी याद रखना मद्विदेश की परीव परिदिस फिर जन जाती ये परिदिस देखेंगे फिर बात करेंगे सांस्कितिक परिदिस के बारे में फिर बात करेंगे चित्तकार एवं रंकर्मी फिर बात करेंगे साहितकार फिर देखेंगे संगीतकारों के बारे में फिर पुरुसकार एवं सम्मान देखेंगे फिर बात बात करेंगे हम लोग परेटन एवं पुरातात्विक इस्थल फिर इतिहासिक परिदेश देखेंगे फिर बात करेंगे खेल परिदेश के बारे में फिर पंचवर्सी कारकरम देखेंगे मद्पिदेश के परिपेप्च में फिर मद्पिदेश एक दिर्ष्टी में देखेंग याद रखिए हम लोग 2019 का मद्धपिदेश का जितना भी करेंटरफेस था वो सभी देख चुके हैं तो याद रखिए मद्धपिदेश करेंटरफेस के नाम से फिले लिस्ट सूची बनी हुए उसी में जाकर आप लोग देख लें फिर हम लोग कल्याद कारिक्रम देखेंगे फिर वारक बात कर लेंगे माना अधिकार संड़क्षण अधीनियम 1993 सिविल अधिकार संड़क्षण अधीनियम 1955 और अनुसुचे जन जाती अक्थयाचार निवारन अधीनियम 1989 संसोधन 2016 में जो गवया और 2018 में उन्हें हम लोग द तो जाकर आप लोग देख लें मत्विदेश सामान ग्यान के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची हुए उसी में पड़े हुए है ठीक है तीनों बहुत ही सब सरल सब्दों में बात की थी हम लोगों है ठीक है फिर बात करेंगे विगत बरसों में जो पिसन पूचे गए मत्विदे है ठीक है वहाँ जाकर देख लें है कि कल से हम लोग बात करेंगे है को सबसे पहले बात करेंगे सामान परिश्य की मत्विदीश की अपडेट कितने तैसिले हैं कितने जिले हो गया पूर्व अपडेट देखेंगे ठीक है नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे हैं मद्दपते सामान निग्यान के बारे में MP special के बारे में तो हम लोग पहले lecture में देख चुके हैं कि हम लोगों को बिसैस सुची देख चुके थे कि हम लोग पढ़ेंगे क्या के याद रखिए एक कबर होने के बाद पूरी बुक कबर होने के बाद चाहिए फिर आपका MP PSC हो फिर MP SI हो MP POLICE कोई भी MP का एकजाम बर्ग 3 वाला हो 2 वाला जो MP special का जो महत्व है उससे संबंदित कोई question नहीं चूटेंगे आपके जो मद्विदेश सामान ग्यान का उसमें इससा है वो इससे सब कबर हो जाएगा याद रखिए जितने भी हमारे lecture होंगे मद्विदेश सामान ग्यान के फिलेलिट सूची में डली रहेंगे वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं चलिए तो हम सुरूं करते हैं मद्विदेश दिवसक मनाया जाता है, 1 नवंबर को वर्धमान सवरूप राज का पुनर गठन कभ हो जब एक नवंबर 2000 को सब दो हजार को जाद रखिये मद्विदेश fase का मर्दिवदेश का गठन होजज़ा था एक नवंबर 1956 मद्विदेश दिवस मनाया जाता है, 1 नव पुनर गठन चत्थिस गड़ को अलग करकर एक नवंबर 2000 को इसका पुनर गठन हुगा मत्विदेश के नाम किस ने दिया पंडिजवाहाल लाल नहिरू ने मत्विदेश को हिदय फिदेश का नाम किस ने दिया था तो आपको बता देना है पंडि जवाहलाल नहरू मत्पदेश की राजभासा क्या है? हिंदी मत्पदेश का राज़ की ये पक्छी क्या है? दोदराज या साह बलबुल पेराडाईज फ्लाई केचर भी बोलते हैं से ठीक है? मत्पदेश का राज़ की ये पसू क्या है? वारे सिंगा बेडरी जातीगा ठीट राजकी ब्यक्ष है वर्गत मद्पिदेश का राजकी पसू पक्षी एवं ब्यक्ष को 1 नमंबर 1981 को राजकी 25 भी वर्षगांट पर घोसित किया गया था राजकी पुस्प है मद्पिदेश का सपेल लीली राजकी ये खेल है मलखंब 2013 में गोसित किया गया राजकी ये नाट क्या है मद्पिदेश का राज नाट क्या है माच मद्पिदेश का राज नित क्या है राई मद्पिदेश की राज फसल क्या है सोयाबीन राजकी ये मचली क्या है महासीर 2013 में घोसित की गई थी ठीक है याद रखना मद्ध्पिदेश गान महेश स्रीवास्त मेरा मद्ध्पिदेश इसके रचना कार कौन थे? स्री महेश स्रीवास्त ओ मद्ध्पिदेश गान है मेरा मद्ध्पिदेश और इसके रचना कार थे महेश त्री महेश त्री वास्ताव जी ती राज की ये चन्न मद्विदेश का 24 इस्तो आक्ती के अंदर एक ब्रत जिसमें गेहूं और धान की वालियां पिदर से थे मद्विदेश के उपनामों की बात करें तो इसे नदियों का माय का सुवया राज, सुवयवीन राज, हिदय पिदेश, कोहिनून पिदेश, लगु भारत, टाइगर इस्टेट, सेंट्रल प्रोविंसेश, वरार याद रखना, टाइगर पिदेश इस्टेट अभी 2019 में जो रिपोट आई थी उसकी अनुसार 526 मद्यपिदेश में टाइगर पाए गए, ठीक, कितने 526 और टूटल भारत में कितने पाए गए, उनतीस सो सरसट, उनतीस सो, उनतीस सो सरसट, ठीक, याद रखी तो मद्यपिदेश को फिर से टाइगर इस्टेट का दज्जा मिल गया है मद्यपिदेश के भोगर लिचित की बात करें तो 308,252 किलोमीटर यानि कि 38,252 किलोमीटर मद्यपिदेश में संभाग हैं 10 और जिले हैं मद्यपिदेश में, बावन पहले इन क्या बन थे, एक निवारी जिला कब बनाए अक्टूबर 2018 में, तो अब कितने टोटल जिले हो गए, बावन याद रखिए जो निवारी जिला बना हुए है इसमें निवारी, पितवी पूर और ओर्चा को मिलाकर बनाए गए है, तो याद रखना अब आपका उश्या टीकमगड़ जिले में नहीं आता है, निवारी जिले में आता है, ठीक है याद रखना तहसीलों की बात करें तो अब 420 हो गई, तर इस सीले मद्धिदेश में ठीक फ़हले 363 लेकिन अब 420 हो गई, हाली में मद्धिदेश जिले के बड़ा गाओं नर्फ, सिंगपुर जिले के साइंख खेडा की तहसील का दज़्या गए इस पिकार, इसमें 379 हो गई थी, फिर उसकी बाद 420 हो गई टोटल विकास खंडों की बात करें तो 330 है, विकास खंडमद्धिश में कितने है, 330 है, आदीवासी विकास खंडों की बात करें तो 69, नगरों की बात करें, 2011 की जन गदना की अउचार, तो 446 है और कुल गिरामों की बात करें किनकी कुल गिराम जण गड़ना 2011 गिनमसाल तो ये हैं 4930 आबात गिराम जण गड़ना 2011 किनमसाल documents 2170 नगर नेगमों की बात करें तो 18 हो गई है अब पहले सुलह थी लेकिन 18 हो गई है कौन कौन सी है इस। 17 भी, 18 है भेंटर और दतीया ठीक है ? नगर फालिकाउं की बात करें तो अन्ठावनभय है नगर 55 ने चौशट हो गई है ठीक है ? घ्रामब्पंचायतै, 23,06 nutrCK valor 25 नगर 15 हैं 313 है जिला पंचायतें 52 हो गई है ॠीक счит कितने हो गए बावन याद रखना है आपको नगर निगम अठारे हो गए और नगर निगम कितने हो गए आपके एक बार तंटों और करने है आपको गलत ना हो मेरा यह उपते से भाई नगर निगम हाँ अठारे हो गए याद रखी अठारे सत्तरवा है भिंड और अठारवा है धतिया याद रखिए और जिला पंच्यायतें बावन हो गए और फिर अपना क्या बतला है नगर पंच्यायतें ए भी 264 हो गए आंगे बात करते हैं जॉन आई आई जी पुलिस एक ग्या रहे हैं मत्तपदेश में रेंज डी आई जी पुलिस एक पंद रहे हैं कंट्रोल रूम त्रेपन हैं पुलिस थाने याद रखिए 1099 हो गए 1100 के लगबग हो गए ठीक है याद रखिए फुलिस चौक या 562 है फुलिस उपसंभाग 189 फुलिस जिले हो गए 52 ठीक है याद रखिए फुलिस जिले कितना हो गए 52 लोगसभा की सीटें कितनी है 39 इन्हें याद रखिए लोगसभा की सीटें कितनी है 29 राज सभाज की सीटे कितनी है 11 लोग सभाज सीटे है 29 राज सभाज सीटे है 11 विधान सभाज सीटे कितनी है 230 पिला से 230 निर्वाचित होते है एक को नॉमिनेट होता है ठीक है मनुनीत के फ़र लोग सभाज सीटों में आरक्षनों की बात करने लोग सवा सीटों में, लोग सवा सीटें कितनी हैं, उनतीस, जिन में आरक्षे सीटें कितनी हैं, अनुसूचित जाती के लिए हैं, चार, कितनी हैं, चार, उनतीस में से, चार हैं, अनुसूचित जाती के लिए, और अनुसूचित जाती के लिए हैं, छे, याद रखिए, लो विधान सभा सीटों के मैं आरक्षण की बात करूं, तो विधान सभा सीटें कितनी हैं, 230, जिनमें से अनुसूचित जाती के लिए 35 हैं, और अनुसूचित जन जाती के लिए 47 हैं, बात करते हांगे, मद्यपिदेश का उच्छनयालाय ये बलपूर में है, मद्यपिदेश का उच्छनयाल है कि खंडपीट हिंदौर में है, हिंदौर और ग्वालियर में है, राजी का पूर्वी जिला क्या है, पूर्वी सिंग रॉली है, ठीक है, ये है, पूर्वी जिला सिंग रॉली, ठीक है, फश्चिमी जिला क्या हुआ, अली राजपुर, फश्चिमी जिला, अली राजपूर याद रखना अली राजपूर गुजरात और महराष्ट में से इसकी बॉर्डल लगती है ठीक है राजस्थांस और गुजरात से जाबुगा जिला की लगती है ठीक है याद पस्चिमी जिला हो गया है अली राजपूर फिर दश्चडी जिला वो रहानपूर उत्री जिला मुरेना, तो याद रखना है, पूरवी जिला क्या है, सिंग्राली, पर्ष्चमी जिला, अलीराजपूर, दस्षडी जिला, बुरहानपूर, उत्री जिला, मुरेना, मद्द जिला, सागर, ठीक है? यह हैं मद्धवदेश मान लीजिए तो यहां होगा पूरवी जिला हमारा सिंग्लोल्ली याद रखेए मानक समरेखा सिंग्लोली से गुजरती है मद्वदेश के एक मात जिला से साड़े ब्यालीश, साड़े ब्यासी डिग्री देशांतर ठीक है याद रुखिए साड़े ब्यासी डिग्री देशांतर पांच राज्यों से गुजरती है कौन-कौन से उत्तर्पिदेश मद्पिदेश च्छतिसगर उडिशा और अंद्पिदेश ठीक कूडे दान मुक्त सहर कौन-कौन से पन्ना सेलाना कुछी नगर दस लाग से अधिक जनसंक्या वाले नगर क्या है इंदौर भोपाल जवलपुर्ग वालियर ठीक है पित्थम राजपाल को है मद्पिदेश के कोन है डॉक्टर पत्टावी सीता रमयया पित्थम राजपाल मद्पिदेश के पंडित कुंजीलाल दोवे हैं, मद्पदेश के। मद्पदेश के पिथम मुकमंत्री महला सुसरी अमाभारती जी हैं, पिथम आदिवासी मुकमंत्री राजा नरिश्चन्ध हैं। राजा नरेश चंद हैं, पिथम नियादीस की बात करें, तो मुहम्मद हिदाय तुल्ला थे, पिथम महला नियादीस, स्रीमती सरोजनी शक्सेना, पिथम मुख सचिप, H.M. कामत, पिथम महला मुख सचिप, स्रीमती निर्मला बुच, पिथम राज निर्वाचनायो, M.B. ल पिथम पुलिस महा निरिष्च बीजी गाटे, पिथम भारती ये पुलिस सेवाब महला अदिकारी मध्यवदेश की आसा गोपालन, पिथम लोग आयुक्त कौन थे, पिवी देख चिथ, पिथम राज योजना मंडल के अद्र, स्री फिकाष चंद सेट्टी, सेट्टी, पि पिथम पितिबक्ष नेता विष्णू नात्तामसकर, पिथम महला विपक्ष नेता जमना देवी थी, पिथम गैर कॉंग्रेसी मुकमंत्री वीरेंद कुमार सकलेचा थे, पिथम आदिवासी महला राजपाल और मिलासी, याद रखिए हिमाचल पेदेश की, सरवादिक समय तक राजपाल पद पर रहने वाले ब्यक्तियान सरी हरी विनाएक सरवत विनाएक पार्तर्स के, तो यह था हमारी मद्धपेदेश से समन्हेंदी सामान जान करिए, आंगे हम बात करेंगे, राजपुरणर गठं के बारे में मद्धपेदेश का लेक्ष्ट हम लोग खतम कर चुके हैं मद्पदेश का सामान एक फरीचे देख चुके थे हम लोग ठीक है अब बात करेंगे हम लोग राज पुनर गठन के बारे में याद रखिए मद्पदेश सामान ग्यान से सम्मदी जितने भी हमारे लेक्ष्टर बनेंगे वह आपकी मद्पदेश सामान ग्यान के नाम से जो फिले लिष्ट सूची बन भी है उसी में डले रहेंगे ठीक है मद्पदेश अपने नाम के अनुरूप देश के मद्द में इस्तित है 36 गड़क से अलग होने से पहले यह राज छेतफल के अधार पर देश का सबसे बड़ा राज था याद रखिए अभी 2020 की बात करूँ तो अभी राजस्थान पहले नंबर पर है ठीक है याद रखना है लेकिन जब 36 गड़क अलग राज नहीं बना था मद्पदेश से अलग इससे ही है परन्तु फिर भी आविवाजित मद्पदेश की सीमाएं राज पुनरगठन आयोग की सिफारित के बाद ही खीच गई थी बर्ष 1956 के पूर 36 गड़ और वरत्मान महाकौसल सी पी एंड वरार केस से थे जिन्हें समलेत रूप से मद्पदेश कहा जाता था लेकिन उसकी सीमा रेखा और इस्तिती बर्षमान मद्पदेश से काफी भिन्ने थी सुतंत्ता के पश्चात मद्पदेश को A स्टेट, B स्टेट तथा C स्टेट में बाटा गया सेंटल फ्रोविंसिस तथा वरार में 36 गड़ और बगेल खंड को मिलाकर पार्ट A स्टेट A बनाए गया था फश्चिम की रियासतों को मिलाकर पार्ट B स्टेट B बनाए गया था इसका नाम मद्य भारत रखा गया था ठीक है फिर उत्तर की रियासतों को मिला कर पार्ट सी या इस्टेट सी बनाए गया था भोपाल पार्ट सी का भाग था इसे बिंद्र प्रदेश भी कहा जाता था पार्ट सी को इस्टेट है और राजधानिया है तो इस्टेट ए की राधधानी क्या थी नांगपुर इस्टेट बी की राधधानी ग्वालियर तथा इंद्र पार्ट सी या इस्टेट सी की राधधानी थी रिवा भोपाल इस्टेट की भोपाल याद रखना इस्टेट ए की राधधानी न लांगपुर। इस्टेट B की राध्धानी थी ग्वालियर तथा इंदौल। इस्टेट C की राध्धानी थी रीवा। इस्टेट जो भुपाल राज था उसकी राध्धानी थी भुपाल। राज पुनर गठन आयूप का गठन 1903 में हुआ। 1903 में फजल अली ये नाम याद रखना है आपको फजल अली खांकी अद्धिश्टा में गठित राज पुनर गठन आयूप की अनुसंसा पर एक नवंबर 1956 को मत्पिश का गठन हुआ। राज पुनर गठन आयूप 1903 की सिफारिश के आधार पर राज्यों की सीमाओं में निम्लिकत परीवत्र किये गए। बुल्डाना, अकोला, अमरावती, यवत्माल, वर्धा, नांगपुर, भंडारा, चांदा को ततकालीन, मुंबई, महराष्ट में मिला दिया गया। सेस पार्ट ए का भाग बरत्मान मत्पिश में का भाग बना। याद रखना है। बुल्डाना, अकोला, अमरावती, यवत्माल, वर्धा, नांगपुर, भंडारा, चांदा को ततकालीन, महराष्ट में मुंबई में मिला दिया गया था। और जो सेस पार्टे बच्चा था वो पूरा मत्पिश में का भाग बना। मंदीप्सार जले की भानपूरा तहसील के सोनेल ठप्पा को छोड़कर सेस भाग को मत्पिश में मिला दिया गया था। कोटा, कोटा जले की सिरोंज तहसील को मद्ध पिदेश के विदीशा जले में मिला दिया गया था, किसे कोटा जले की सिरोंज तहसील को मद्ध पिदेश के विदीशा जले में मिलाय गया था, आंगे बात करते हैं, कि सेज़ पार्ट डी का हिस्सा बॉर्तमान ब्दीश का आंग है पार्ट थी बिन्दे फिदेश का संपूर भाग बॉर्तमान मद्दीश में मिलाई गया था तो याद रखना मूच्छा जा सकता है कि किस पार्ट का ये वी सी मैंसे किस का पूरा तो यादरपना पाइट सी का बिंद्र प्रदेश का संपून बाग बरत्मार मद्ध्धिस में मिलाए गया जो भोपार राज्य भी बरत्मार मद्धिस का अंग बना ठीक है 1 नमबर 1956 को 9 निर्मित में 43 जिले थे पूँचा जा चुका है कई बाद पूचा जाएगा कि मद्धपिदेश में निर्मित होने की समय कितने जिले थे तो 43 43 जिले थे और 8 संभाग थे इस समय मद्धपिदेश का छेतफल कितना था 4,4,446 बर किलोमीटर मद्धिदेश सबसे बड़ा राजिताचेशत फल की द्रिष्टी जाये अब एख किस नमबर पर तो यह याद रखिए 2020 की बात कर रहा हूं तो अभी पहले पर राजस्थान दूसरे पर मध्पिदेश पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्पिदेश तीसरे पर महराष्ट चोथरी नमबर पर उत्तरविदेश है ठीक है फिर बात करते हैं हम लोग 26 नमबर 1972 को 26 नमबर 1972 को भोपाल को सिहोर से और राजनाद गाओं को दुरुक से अलग करके दो नए जिले बनाए गए और जिलों की संख्या इस पेकार हो गई 45 ठीक 1972 में दो जिले बनाए गए भोपाल और राजनाद गाओं तो कितने हो गए 45 जिले नभीन मद्वेदेश की राजधानी भोपाल को बनाए गया जो पूर में सिहोर जिले की एक तहसिल थी फिर आए बी यार दोबे की अद्याथा में गथे जिलाप नहीं गठन आयों ओनिस वञधानी भीन में गथे फी पिर आगे बात करते हैं सिंग्य देव सम्ति ये बीयार दुबे की अध्यक्षता में गठत हुआ था जिला उनर गठन आयो फिर सिंग्य देव सम्ति की सिफारिश पर 1998 में 6 जिले और बनाई गए इस पेकार जिलों की संख्या हो गई टोटल 61 एक नबंबर 2000 को मद्पिदेश से 36 गड़ के अलग होने से 16 जिलों से नवीन राज में चले गए याद रखिए 61 में से 16 चले गए 16 जिलों को अलग करके 36 गड़ राज बना दिया गया और मद्पिदेश में पुनहा जिलों एवं संभागों की संख्या रहे गई 45 और 9 9 संभाग रहे गए और 45 जिले रहे गए 15 अगस्त 2003 को 15 अगस्त 2003 को बौस सम्ति की सिफारिस पर तीन जिले बुरहानपूर खंडबा से अलग करका अनूपूर सहडोल से और असुक नगर गुना से अलग कर गठन किये गए जिससे पिदेश में जिलों की संख्या 48 हो गई थी याद रखना है आपको क्या याद रखन है कि जिलिए उननीस सो अन्थानवे में बनेते है ने सिंह देव सम्ति की सिफारिस पर बनेते और 2003 में जो तीन जिले बने थे जिए कि सिफारिस पर मनेते पिरे अंगला 17 म brace 2008 को 17 मीaw 2000 arm में अली राजपूर्ट तथा संग्रोली को जिला बनाये गया जिससे प्रिदेश में जिलों की संख्या हो गई 50 अब बात करते हैं आगे 16 एगस्त 2003 में साजापूर से अलग करकी आगर कुन नया जिला बनाये गया जिससे अब जिलों की संख्या हो गई थी 59 और संभाग 10 लेकिन याद रखना है आपको अक्टूबर कब ऑक्टूबर 2018 में एक नया जिला बनाये गया कौन सा निवाड़ी टीकमगड से अलग करके निवाड़ी बनाये गया टीकमगड से अलग करके कौन-कौन सी तैसिल को अलग किया था पित्थिवीपूर निवाड़ और ओर्चा ठीक है तो 52 बाजिला है हमारा निवाड़ी आंगे बात करते हैं मद्ध पिदेश में 1956 से पूर मद्ध भारत कहा जाता है था मद्ध भारत पिरांथ 25 रियासतों से मिलकर बना था और इसकी राधधानी किरमसा गवालियर और इंदोर थी बिंद पिरांथ 38 रिया मद्ध पिदेश में सामिल की गई मकडाई रियासत हर्दा ठीक है आंगे बात करते हैं मद्ध पिदेश पुनरगठन को देख लेते हैं ठीक है एक संच्छिप्त में 1847 से 1956 मद्ध पिदेश के स्थान पर चार राज थे सीपी बरार मद्ध भारत बिंद पिदेश और भोपाल इस्टे फिर एक नवंबर 1956 को मद्ध पिदेश की स्थापना हुई 43 जिलों के साथ ठीक 26 नवंबर 1972 को दो जिली नए बने भोपाल और राजनन्द कितने हुगा टोटल 45 फिर 25 मई 1998 को चार नए जिली बढ़वानी सिवपोर कटनी डिनोरी मद्ध पिदेश के और 6 नए जिली 36 गडगे तो इस पे का टोटल 10 जिलों के 10 जिली बने 1998 में मैं मैं फिर 10 जून 1998 में तीन नए जिली बने उमरिया हर्दा नीमच फिर 1 नवंबर 2000 को मद्ध पिदेश का पुनर गठन हुगा वो 36 गडग फिथक लाज बना 16 जिलाउं का अलग करके 84 वा सम्मिधान संसोधन विदेया ठीक 15 गस्त 2003 को तीन नए जिले बने असोक नगर बुरहानपुर अनुखपुर 17 मई 2008 को दो नए जिले बेट एक अली राजपुर और सिंग्रॉली फिर रहांगे एक अप्रेल 2012 को अभी याद रखिए करिंद में 2020 की बात करूं तो 420 के करीब लगबग तैसीले हैं मत्पधिसमें ठीक है फिर है 16 गस्त 2003 को साजापुर जिले से अलग करके आगर जिला बनाए गया ठीक है तो इंक्याबन जिले हो गय थी ठीक है फिर है हमारा 2018 तो ऑक्टूबर 2018 में निवाडी जिला बनाए गया बावनबा जिला कौनसा बावनबा जिला ठीक है तो याद रखिए निवाडी जिले में अब औरच्छा आता है आपका तीरित इस तल जो है ठीक है क्योंकि जब से निवाडी जिला बनाए तो निवाडी जिले में औरच्छा तैसिल को सामिल कर लिया गया है ठीक है चलिए तो यह था हमारा मद्पिदेश का राजपुनर गठन बागत करेंगे आंगे हम लोग आँगे देखेंगे हम लोग दो चप्तर दिखतम कर चुके हैं तीसरा चप्तर होगा हमारा संभाग और जिले वाड़ जितना भी संभाग है मद्पिदेश में उनके बाख बारे में इक हम लोग डीपली नॉलेज देखेंगे जानकारी राप्त करेंगे ठीक है हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मत्द पेदेश सामान ग्यान के बारे में तो हम लोग पिछले लेक्चर में बात कर चुके थे राज पुनर गठन के बारे में इसमें बात करेंगे हम लोग संभाग और जिले सभी जिलों का अद्धे याद रखिए अभी तक जितने भी हम लोग चेप्टर करते जा रहे हैं वो मद्धपेदेश सामन गयान की नाम से जो प्लेलिस्ट सूची वनी हुई है उसी में डालते जा रहे हैं तो चली संभाग देखते हैं जवलपूर संभाग यह चेप्पल की दिरिष्टी से सबसे बड़ा तता सरवादिक साख चरता वाला संभाग है इसका मुख्याल है जवलपूर यह आपको याद रखना है यह चेप्पल की दिरिष्टी से सबसे बड़ा संभाग कोन है जवलपूर और सरवादिक साख चरता वाला संभाग कौन सा है जबलपूर इंदोर की बात करते हैं इंदोर संभाग यह दूसरा बड़ा संभाग है इंदोर मुख्याला इसका इंदोर है सरबादिक जनसंख्या वाला संभाग कौन सा है इंदोर छेतफल की दिरिष्टी से सबसे बड़ा संभाग कौन सा है जबलप संभाग में उजन संख्या सबसे ज्यादा कौन से संभाग में इंदोर में बोपाल संभाग इसका मुख्याल है राजधानी बोपाल में है गवालियर संभाग गवालियर है रीवा संभाग रीवा का मुख्याल है उजन संभाग का मुख्याल है उजन में ही है सागर मुख्याल संभाग कुन सा है जंबल है ये नर्वधापुरम मुख्याल है खोसंगाबाद सहःडोल में जसंख्या है में सबसे चुटा संभाग कुन सा है सहडोल, ठीक, 14 जून 2008 में सहडोल संभाग का गठन किया गया था, 14 जून 2008 को, याद रखे, सबसे बड़ा जनसंख्या के मामले में इंदोर है, संभाग और सबसे छोटा सहडोल, अब बात करते हैं हम लोग, किस संभाग में कितने जले हैं, वो भी दिख लेते हैं, तो यह मद सवर, आगरमालबा, रतलाम, देवास, साजापूर, इंदोर की बात करें, तो इंदोर में धार, इंदोर धार, जाबुगा, खंगोन, खंडवा, बुरहनपूर, वडवानी, अलीराजपूर, भौपाल संभाग की बात करें, तो भौपाल, बिधीसा, रायसें, सेहोर, जिले सामिल है, चंबल की बात पर रहें, चंबल में, भिंड, मुरेना, सिवपूर है, फिर गवालियर संभाग, गुना, सिवपूरी, असोकनगर, दतिया, इसमें सामिल है, ठीक, याद रखिए, फिर बात करते हैं लोग, सागर को दीखते हैं, तो सागर में सागर, पन्ना दमोर, चतरपूर, निवारी, पिलस, 2018 में जुड़ना या जिला बना है, निवारी, याद रखिए, वो भी सागर संभाग में संभले थे, याद रखना है, आपको निवारी, सागर संभाग में संभले थे, पर है रीवा, इसमें है, जिले सामिल, रीवा, सिवधी, सतना, सि सहदोल की बाग करें तो मरिया अनुपुर सहदोल fundamental को संगा अब हाब सबसे पहले बाग कारते हैं और जन संभाग की हम है है किसे दिखते हैं फोरफ Stevens को उज्जेन संभाग इसमें कितने जले हैं कौन-कौन से नीमच उज्जेन मंदसौर साजापूर आगरमालवा देवास रतलां तो इसमें बात करते हैं नीमच जले की सबसे पहले कुंसा जला नीमच जला नीमच की जनसंख्या की बात करें तो इसकी जनसंख्या है आठ लाग चब्वी सजार जीरो सरसट चब्वी सजार सरसट छेथफल है इसका 4256 वर किलूमीटर साक्षरता है यहां की नीमच की सब्तर दसमलो आठ वितिसक लिंगन पाथ है 954 इसकी स्थापना हुई नीमच जले में मंदसोर से अलग करके बनाया गया था नीमच जला टीकट ओद्यों की बात करें नीमच में तो गवर्मेंट ओपियम अफीम एंड एलकिला लॉइड फेक्ट्री भारा सरकार द्वारा है यहां इस्थापत की नीमच में सहाबुद्दीन ओलिया का उस भी लगता है तो कोकडेशोन महादियों बभधभधा माताक मंदिर है यहां 1897 की किरांती मद्द पिदेश में 3 जून 1897 से नीमच में ही प्यारम हुई थी नीमच में ही CRPF टैनिंग सेंटर वी है मद्द पिदेश का पहला गाउन नियाले जानतला गाउन ग्राम में इस्थापतिय दस ग प्यावत मांसा तीनों तहसीलों को मिला कर 1998 में जिला बनाये गया था नीमच ठीक है नीमच का अकार हेदय जैसा है याद रखिए पूछा जा सकता है मद्द पिदेश के कौन से जिले का अकार हेदय जैसा है तो याद रखना नीमच फिर बात करते हैं लोग मंद सौर और ज 240,441,605,555 साकि चालता मंदसौर्ण की 一,885 model लिंगन पात मंद सौरहका 9605 स्थित भी है सिवना नदी के किनारे इस्थित है मंद सौरर किसदी के किनारे है सिवना नदी किनारे फराचीन नाम क्या है बन दस पूद अउडवग earthquakes самое पेंसिल बनाना बनाने का कारखाना इस्टार्च फेक्टरी जीवा जी राव सुगर मिल वर्दमान फिर्विक्स इत्यादी उद्देव हैं मंद्जोर में परेटरंग इस्थलों की बात करना तो पसूपत्ती नात का मंदिर फूट ताला हिंग लाजगर पहाडीकला पिपल्या मंडी में बट्टी फासुनात जन्त मंदिर भदबा मात्य मंदिर सीता मव इतिहासिक इस्थल चंद वासा में धरम राजिसुर मंदिर हैं मंद्जोर की मुख फसल है अफीम आंगे दिखते हैं यसो वर्मन का मंदसौर अभिलेक जिसमें जुलाहा सैड़ी द्वारा सूर मंदिर हेतु दान का उलेक किया गया है गांदी सागर वान चंबल नदी परिष्थे थे विद्धु चम्ताइज की 115 वाट मेगावाट गांदी सागर व्यारन यहीं मंदसौर में है रावड की पूजा रावड का सस्राल माना जाता है मंदसौर राजिस्थान के चार जिलों से लगता है गरा हुए है गांदी सागर मंदसौर को दो भागों में माटता है पूरवी मंदसौर और पश्चमी मंदसौर मत्पतेश का एक मात वो ध्यान की महबिद्याले मंदसोर में ही इस ते ठीड़ ठीड़ फिर है मारा वो जहन संभाग में रतलाम जिला ठीड़ रतलाम की जनसंक्या 14,55,579 छेटफ़ल यहां का चारजार आट सो एकत एक सर्ड़ गिलूमिटर साकचरता है 66.8 पिटीज़ लिंगन पात है रतलाम का उपनाम है सेव नमकीन की नगरी उद्यव में सेलकरी उद्यव जावरा तैसील की सुगर मिल IPCA पिसिद दवा कंपनी रतलाम में ही इस्तित है परयाटन इस सलों की बात करने तो लोटस टेंपल सुगोद में जेन मंदर भी आए रतलाम की फसल है अफीम अभ्यारन है सैलाना फिलोरीकन अभ्यारन और तेवेडी मेला भी लगता है रतलाम में जाबरा की पिसिद्ध हो सैन टेकरी जो चमतकारी सिद्ध लाजेतु पिसिद्ध है मालवा राजिस्थान एवं गुजरात की लोग संस्किती का अनूठा संगम देखने को मिलता है रतलाम में ठीक रतलाम नगर की स्थापना केप्टन फोर्थ विरिक ने अठारेसो उन्दीस में की थी बात करते हैं उज्जेन की उज्जेन संभाग में अंगला जिला है उज्जेन ही उज्जेन की जनसंग क्या है उननीस लाग श्यासी अजार आठ सो चौन सट कितनी है उननीस लाग श्यासी अजार आठ सो चौन सट यहां का चेत पल केतना है तो याद रुखना श्याजार एकानवे बढ़ किलूमीटर है उज्जेन का चेत पल साक्षता है बहत्तर दसमलोग तीन पिती सत लिकन पाति उज्जेन का 955 फिराची नामें उज्जेन की अवन्तिका और उज्जिनी इसके उपनाम की बात करें तो महाकाल की नंगरी बंदीर एवा मूर्टियों का नगर भी उज्जेन को बूला जाते है सिंगर्स्त मेला लगता है 12 वरस की बाद की 12 वरस में एक बाद उज्जन में ही उद्देव नागदा में किंतिम रेशे बनाने कार खाना कॉटन सीड सीड साल्वेंड पिलांट और सोयावीन सयंत महीत पूर सक्कर कार खाना उज्जन में ही इस्तित है परेटन स्थलों की बाद पर ने तो भरत रीगुभायं संदीपनी आश्रम बढ़ा गड़ेश मंदिर काल भहरो मंदिर कालिया देज मंदिर साक्षी गोपाल केंद चंपा कीफ वावडी मंगलात मंदिर पिसिद नवग्रय मंदिर है वेस्टेकरीश तो दुर्गादासी की चतरी कालिदास अकादमी रूनाजी तेजाजी का पिसिद इस्तान का है उज्जन में पितीसक की दिरिष्टी से सरवाधिक अनसूचे जाती जन संख्या बाल विसका एकमात इस्तान जहां 21 जून को सूर 90 डिग्री लंबवत होता है उज्जन को राजा विक्रमादित ने अपनी राध्धानी बनाया था 620 पूर में भारत के 16 महाजनपदों में सामिल अवंती की राध्धानी उज्जन थी फार्णी संस्कित विस्सिविध्याला उज्जन में सिंधियाग प्राचीन सोध संस्थान का है उज्जन में विक्रम यूनिवर्सिटी उज्जन में उज्जन में सबसे पहले सुनने का प्रह्मा अगुप्त द्वारा किया गया था है उज्जन में इस्ते नवग्रह मंदिर बर्स में केवल एक बारी फुलता है ठीक है उज्जन संभाग में अंगला जिला है मारा देवास कौनसा देवास देवास की जंसन क्या कितनी है 15,63,715 यहां का छेत फल है साथ जार और बीस वर्त किलोगी ठाइपाई 18,13,joy? लिंगन पात देवास का नौसो बयाली जो उद्ध्धेवगों की बात करें तो उद्ध्धेवग हैं आयशन ट्रीक्टर की फैक्टरी है उद्धेवास में चमडा कॉम्पलेक्स है टाटा का असेम्मली सेंटर हैं मंगोलिया में गेस वार्टलिंग फिलांट है एस कुमार सूटिंग एवं सर्टिंग है या चाम गोद रानी और राजोद्धा में पवन सयंत रेन्वेक्सी कमपनी वी यही है नोट छापने का कार खाना का है देवास में पांच रुपे से अधिक कीमत के नोट मत्विदेश का पहला मुबायल थाना का है देवास में मंदिर है देवास में चामुन्डा देवी का मंदर भी है बागली में हनुमान जी का फिराचिन मंदर भी है जो देवास में जिले में ही है फीपरी में अभ्यारन पिस्तावित है, आई एसो प्रमाडित पहला थाना है, देवास है, आई एसो प्रमाडित पहला सास्की यो उत्कृष्ट बिध्याल है, देवास में यह है, देवास की बागली गाउं से काली सिंद नदी निकलती है, हाट पिपल्या पूर मुकमंत्री कैलास जोसी का ग्रह चित देवास को कलाओं का घर कहा जाता है, प्राचीन गिंत में देवास का नाव देव वास या देवी वास मिलता है, देवास को राज का पित्थम बायोडी ज जिला घोसित किया गया है, तिर उसकी बाद उज्जिन संभाग में हमारा अंगला जिला है साजापूर, चनसंग क्या है साजापूर की 2011 की जणगरना किन साथ, 15,22,666,61, यहां का छितफल है 3,411 किलोमीटर, साक्षर्टा है यहां की 69,1,30, लिंगन पार 938, साजापूर का मक्सी तहसील में डावर का सयन थे, जो साजापूर जिले में ही इस्तित थे, परेटन इस्तिलों की बात परें तो मुल्ला समसुद्दीन का मकवरा, वर्सी दरगा है, नल खेंडा का पिसित बंदिर, जामा मस्जिर, चिलर नदी के तटफर किला है, साजापूर में ही इस्त का नाम है, रावन करकेड़ी, सुजालपूर वा काली फीपल की पिसित अनाजमंडी भी है, साहन जहां की नम पर साहन जहापूर हुआ, फिर इसे साजापूर हुआ, वालकिष्ण सर्मा अनमीन की जनमस्तली भी साजापूर है, फिर बात करते हैं, आगर मालवा, तो याद 11,23 में इससे अलग होकर इपन नया जिला बना है, आगर मालवा, तब से इसकी जन संक्या बची है, 10,32,681, वो पहले जब अलग नहीं हुआ था जिला, तब थी 15,12,681, अगर मालवा, इसकी जन संक्या है, संदावन, पांचलाख, एकत्तर हजार, दोसो अठतर, बावन पितिसत पूरो से हैं, और तारीश पितिसत महिला हैं, इसका छितफल है, 2785 वर किलो मीटर, साथचता है, 65 पितिसत, नौ निर्मित, इंक्यावन बाद जिलात हैं, तीक है, सूला एगर से दोहजारों, उन तेर खेडा थी, ओफखंडों की बात परें, आगर सुसने, राजिस्तान की सीमा से लगा पश्च्वी जलाए, पितम गो अभ्यारन, देश का पहला गाय अभ्यारन सुस, सेनर तहसील में इसके थी, अगर मालवा में ही, इसके थी, दस्वी सतापती में परमार समराज की अवंति इसका के साथ राजदानी थी, मुगल काल में यह सबसे चर्चित इस्थल रहा, अगर मालवा में, परेटक इस्थलों की बात करें, अगर मालवा में, तो मोती सागर, बड़ा ताला, रतन सागर, रतोदिया ताला, काली सिंद नदीपत, पर्सु खेडी बांद इस्ते थे, पिपलिया कुमाल तिलार मंदिया, विजनात महा मंदिर, महादेव मंदिर है, जिससे एक बेटिस्त कालीन कर्नल की पत्नी ने अपने पती के अफगानेस्तान योवद में बचने पर बनवाय था, मंदिर गुफा वार्दा, तुल्या भवानी मंदिर, किवादा स्वामी, का पॉली अगर मालमा है, आगर मालमाल लाल मिझ्टी के लिए, पिसी सत्विस्त, जिद रखना की अंगला हमारा जिला है, अंग لा संबाव होगा इंदौर संबाव, ठीक है, उजजन्दे के लिए अब बात करेंगे अर्लोग उज्जेन संभाग को देख चुके हैं इंदोर संभाग इंदोर में इंदोर धार जाबुगा खरगोन खंडवा बुरानपूर बड़वानी अली राजपुर इंदोर संभाग में पहला जिला है मारा इंदोर ही ठीड इंदोर की जनसें के हैं 32,6697 इंदोर का छेटपल है 3,892 किलीमीटर यांकी इंदोर की साखचर्थत दर है 89,9 लिंगन पाथ है 928 इंदोर का इंदोर की उपनाम है मिनी बंबे उद्धोगिक रादधानी आल्थिक रादधानी खेल रादधानी एवं विवसाइक रादधानी ठीक इंदोर का प्राची नाम है इंदोर पोलकर वन्स की रादधानी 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 भारत में एकमात सहर जहां IIT और IIM दोनों है मद्धि पिदेश का सेयर मार्केट केंद भी हिंदोर है ऊद्धोगिक इलेक्तोनिक कॉंप्लेक्स भी इंदोर में है सोयाबीन अनुसंद्धान कैंद इंदोर में इस्थित tellement द Ques С क ser 두 समय के IKEA इंदोर में इंदौर इयरपोर्ट डी ये भी एयरपोर्ट को अग्दाराश्टी इयरपोर्ट का दजा दिया जा रहा है दिया जा चुका है ठीक है 2019 में डॉक्टर अम्बेडकर सामाजी किराश्टी है इंस्टिजूट महु में है जो इंदौर जिले में है राला वंडल अब्यारन मद्पिदेश का सबसे चुटा अब्यारन है जन संक्या की दिरिष्टी से सबसे बड़ा जिला इंदौर भी है एसीया में पित्थम यो मिस में तीसरा लेजर अनुसंदान के अंद इंदौर में है बद्पिदेश की पित्थम जेविखाद इकाई अंदौर में है जन संक्या की दिरिष्टी से सबसे बड़ा समभाग अंदौर ही है ठीक फिर बात करते हैं अंदौर के बारे में कुछ और मकुंतत मद्पिदेश का पित्थम Dental College भी इंदोर में ही इस्ते थे मद्पिदेश का सबसे बड़ा विस्विध्याले देवी 今 द्रुइ इंदोर में महु में Senik चाहूनी है पत्शू चिकित्सा कोलेज इंदोर में ही स्ते थे दूर से चार अवियांत की Senik College महु में पैदल सैना स्कूल महूमे है, राज सरकार द्वारा बावा साहब अम्बेड कर राष्टी है सामाजी, बिज्ञान सनस्थान की स्थापना अम्बेड करकी जनमभूमी महूमे की गई जाना पाओ, चम्बल की नदी का उधगम स्थले, किरसी जमदागनी और परुसराम की तब्भूमी है, गुम्मट गिरी फिसद जनमंदर भी है, यस्वंत सागर इंदौर सहर को जल पिदान करने वाला एक मात्त फ्रोत है, गौतमपुरा में हिंगोट मेला, जिसमें सानों की लडाई बाब मनुस अगनी वार से लडाई करते हैं, ठीक, फिर हमारा इंदौर में स्तिरपुर जील, इंदौर के इस ताला को पक्छी विहार भोसित किया गया है, छिप्रा नदी काकडी वर्डी से निकलती है, याद रखना, छिप्रा नदी के किनारी है, ओज्यन है अप इंदौर में, अम्बेड का नगर महू का नया नाम है, ठीक, फिर इंदौर संभाग में, अंगला जिला है मारा खरवोन, फश्ची मी निवाड भी बोलते हैं, खरवोन को क्या बोलते हैं, फश्ची भी निवाड, ठीक, इसकी जंचंग्या है 18,00, इसका छेत्फल है 8,030, साक्षरता है खरवोन की फश्ची निवाड की 62,7,965 खरवोन का लिंगनपात है, रंगीन सुनाहरी कपास के उतपादन में, राजी की चार जिलों में से एक है खरवोन, सिंगा जी का मेला भी लगता है खरवोन में, देजला देवडा इस गाओं में कुंडा नदी पर मिट्टी का पांद बना हुए है, जिसकी सिचाई लगवग सिचाई चमता 8,000 एक्टर है, पर इटक इस्तलों की बात करें तो पिसिद्ध कसरावद इस्तूप खरवोन में ही इस देते, सिर्वल महादेव यहां पर सिमंदर है, ब इतियाच एक इस्तल तथा जल विद्धत परियोजन नर्वदा नदी पर है, खरवोन में ही, नर्वदा नदी का सबसे बड़ा घाट महेसुर, खरवोन में ही, अहल्यावाई हूलकर की राददानी महेसुर थी, उन चंदेल परमार सली के अन एक मंदर भी है, महेसुर की खाड़ी पिसिद्ध है, महेसुर की साड़ी पिसिद्ध है, सरवादिक हाइड्रल जल पंप खरवोन जिले में ही इस्ते थे, कपास अनुसंधान के अन्दी भी है, देश का पहला मोबायल वेंक खरवोन में ही इस्ते थे, बात करते हैं हम लोग, खंडबा के बा जिसे पूर्वी निवाड बोला जाता है इसकी जन्ग संक्या है तेरे लाग दस जार एक सट इसका छित फल है 6206.45 किलूमीटर इसकी साख चलता है 66.430 लिंगन पात है 943 कि 1956 के पूर्वी यह है निवाड जिले की रूम महा कौसल का हिस्सा था मसूर खिलिम अभीनेता असोप कुमार की जनमिस्तली है खंडवा मत्पदेश का पहला कोर्पु जन्जाती समुदाय किरिडी युकें खंडवा से सुरूप पिया गया था गांजा उत्पादक जिला एवं राजी का कपास चला भी खंडवा ही है किसोर कुमार की इसमिती में गौरी गुन कुंज का निर्मार कराया गया था ओंकारे सुथ 12 जियोती लिंगों में से एक है खंडवा में चनेरा ग्राम हर सुथ जो इंद्रा सागर परियोजना के डूप जाने में आ गया था फोनासा ग्राम में इंद्रा सागर परियोजना इसता पे थे मानो निर्मित भारत की सबसे बड़ी चील है नांग चुन बांग भी गई है खंडवा में माखन लाल चतुर्वेदी तथा सुवद्रा कुमारी चौहान की करमस्त लिए खंडवा खंडवा छेत का आकार चोटा जी दर्वान यह भी खंडवा में देश का पहला जल सत्या गया गोगला गाओं में हुआ था जो खंडवा में है वर्डवेंग के सहयोग से यहां सूप चुम्भू कम रेकॉर्डर लगाया जा रहा है फिर इंदोर संभाग में अंगला जिला हुगा बूरहान पूर कौन सा चार के तीसर नौसो इंक्या बनेहा का बूरहान पूर का लिंगन पात्र है 15 अगस्ते 2003 में खंडवा सिप्था कोकर बनाई है जला महराथ से सटा हुआ है गुरहान पूर असीडगर असीडगर को दच्छिन का प्रविश्द्वार कहते हैं जो गुरहान पूर में ही इस्ते ने ताब विद्दूत कहें देख टाप्ति नधी के किनारे इसते थे बुरहन पूर मद्विदेश का पहला यूनानी चिकिस्टा बुरहान पूर में ही इस्ते है बहु खाना में मुम्ताज की पहले दपना अगय तो बाद में ताजमेल में अहू खाना में ठीक है याद रखाएं असीरगर के क्लिप को अकबर ने 1601 में जीता कमरगड, मलेगड, असीरगर को तीन कलों का समूग कहा जाता है असीरगर में साय जहां की प्रेमी का मोती बेगम की कब रिषते थे खूनी भंडारा, बुरहानपुर की, मुगल काली इंचल फिदाय बेवस्ता है सेख गुराहुद्दीन द्वारा अपने नाम पर बसाय गया नगर है इससे देती हाँ से खिस्तलों की बात करें तो बीवी की मस्ज़, बादसाही विकिला, जामा मस्ज़, आदिल साय का मकवरा, यहीं है बुरहान प्रुमेंटी, रहमारब वडवानी, इन दौर सम्भाग में अंगला जिला कुन सा है? वडवानी जिसके जनसंग क्या है? तेरे लाख पचासी जार आठ सो इक्क्यासी, छेत फ़ल है, पांच हजार चाल सो वाइस वर किलोमीटर, साख चरता है, उननेंचास दसंबला वेक विती सर्थ, लेंगन पात है, नो सो ब्यासी, इसकी स्थापना बढ़वानी की हुई, पच्चीस म की बात करें, तो बावन फिट उची भागवान आदीनाथ की मूर्ती, विसकी सबसे उची मूर्ती है, बढ़वानी में ही इस्तित है, वावन गजा जैनतीत, ग्यारा मंदिरों का समुव है, वीजा सेंथ का प्रिसिद्ध दुर्गा मंदिर, भावरगर का प्रिसिद्ध कि किसे बढ़वानी को, अन्य नामें बढ़ नगर, सिद्ध नगर, सेंदवा तैसिल महराष्ट की सीमा परिस्तित मद्पिदेश की कपास मंडी है, ठीक, फिर बात करते हैं वो, सरवाधिक लाल मेच होती है, सेंदवा मद्पिदेश को सरवाधिक परिभाहन राजस अर्षित करने वाला बेरियल है, दोजार साथ आठ में एक दिन का सरवाधिक तामान यहीं दर्च किया गया था, ठीक, अब बात करेंगे हम लो, बढ़वानी के बात, धार, उन जेन संभाग में, अंगला जिला है, धार, इंदोर संभाग में सोरी है, ठीक, इंदोर संभाग की बात क साथ सो तेरानबे है, जन संक्या, छेत फ़ल है, आठ जार, एक सो त्रेपन बढ़ किलो मीटर, साक्षरता दार है, उन सट दिसम्लाव जीरो कि तीचल, लिंगन पात है, नो सो चोंसर, सरवाधि विकास खंडबाला जिला है, धार, फरेट इस तलों की बात करेंगे हैं, तो महल, ये बाग की गुफा हैं, गुप्त काली ने, ठीक, हिडोला महल, ग्यासुदीन द्वारा निर्मित थे, इधार में, मोहन खेडा, फिसित, जैन तीथ, सूला, पिटकी, आदिनाथ की, मूर्ती है, पुराता अत्विक, जन जाती है, सांस्कितिक म्यूजियम, राजा भो ने, पोश साला, सरस्तुती का मंदिर, मूर्ती कला की फिसित दिस्थान है, फड़की स्टोडियो, धार जिले में ही यह स्काशे, धार परमारवंस की राधानी थी, मांडू को सिटी ओफ जुआय कहते हैं, मांडू को सिटी ओफ जुआय कहते हैं, पीथमपूर, धारपू, मद्विदेश का डेट्राइट, आटो मूबाइल के इंद कहते हैं, पीथमपूर में पिदेश का पहला सेज, यूनी, केम कंपनी का यह निर्या संबर्दन पार इस्ते थे, सरदारपूर, अभ्यारन, खर्मोर का संरक्षन यहां धार में ही इस्ते ठीक है, फिर बात, डाइनोसान, डाइनस और जीवास मार्क, 2007 में जीवास में मिले हैं, धार में ही इस्ते थे, फ्रेट ग्यान दूद परियोजना की सुरुआत, 1997 में जो भारत का पहला इविलेज प्रोजेक्ट है, धार में ही सुरू हुई थी, भारत का पहला ओटो टेक् चारा बनाने का सेंथ धार जिले में है, धार जिले धार के किले का निर्मार मुहमद बित्तो गलक में करवाए, जो लाल वलुगा पत्थर से निर्मेत है, फिर इन दो संभाग में अंगला जिला होगा हमारा ज्याबुगा, ज्याबुगा की जन संक्या है 10,25,048, यहां का चितफल है 6,778 किलोमेटर, 43,3 पितिसत है ज्याबुगा का सक्षर्था, 990 लेंगनपाथ है ज्याबुगा की, मक्का उत्पादन होता है यहां की मुख फसल है, ज्याबुगा, मेला की बात करें तो भगवरी आहाट का मेला लगता है, ज्याबुगा में, गुजरात एबं राजिस्थान की सीमा परिस्तित, मद्धिदेश का पश्चिमी ज्याबुगा है, रेल रेपियर फैक्टरी वी ज्याबुगा में, सबसे ज्यादा अनुसूचित जन्जाती वाला ज्याद रखना है, ज्याबुगा, भीज जन्जाती का निवास तथान है, आदीवासी, पॉस्पेट खनिच पाए जाता है सेमेंट चादर बनाने ही तुई है जाबुगा में मेग नगर जाबुगा गप्रमुक उद्दोगिक्कन है आवासी ए खेल बिद्याल है पेटलाबाद जाबुगा में इस्तित है सुनार नदी के तट पर देवी जीरी नामक देवस्तल है जल गेहन मेंसन मेंदराज का सीशिस्तन है जाबुगा फिर है अली राजपुर हमारा इंदोर संबाग में अंगला जिला है अरी राजपुर जैसे चंद सेकर राजाद नगर भी बूलते हैं जन संक्या यहां की 7,28999 चेदफल है 3182 बर किलोमीटर साक्षता है सबसी कम 36.1 लिंगन पात है 1011 इस्तापना इसकी हुई थी 17 मई 2008 को जाबुगा से पितक करके बनाया गया था राज की पिथम आदिवासी खेल विद्ध्याला है यहां पर अली राजपुर में जोबट मान पर यूजना यह भी अली राजपुर में मक्का उत्पादन होता है अली दोलोमाइट खाईच का उत्पादन होता है तीन तहसे लिए अली राजपुर भावरा चंद सेकर आजात की जनमुमी और जोबट से बहलकर बना था कठी वाड़ा अभ्यारन कठी वाड़ा जहरना यही इस्तित है अली राजपुर में आम की नूर जहां प्रजाती के लिए पिसिद्ध है आपका अली राजपुर पितीसद की दृष्टी से सरवादिक अनुसूचित जन जाती बाला जिला है अली राजपुर ठीक है फिर आता है हमारा बोपाल संबाग ठीक है इंदोर और जन देख चुके हैं और जन इंदोर अब बाग करेंगे बोपाल संबाग क जनसंख्या 23,071 है बोपाल की चेत्पलेक बोपाल का 2772 किलमीटर साक्षरता है बोपाल की 80.4 लिंगनपाथ है 988 इस्थापना इसकी राजा भोज द्वारां की गई थी 26 जन्वरी 1972 को बोपाल जिला बनाए गए पहले यह सिहोर जिली की तहसील थी तेदेश का सरवादिक जनसंख्या घनत वाला जिला है बोपाल 855 ब्यक्ती पिती बर किलमीटर ने इसे जीलों का शहर भी बोलते हैं बोपाल को दोस्त मुहमत खान ने इस सहर की इस्थापना की थी इस्रो का उपग्रे केंद बोपाल में इस्थे थे भारतिय वन प्रिवंदन संस्थान आई आई एफम बोपाल में इस्थे थे एसीया का पहला उननत साड़ प्रिजनन केंद बदबदा बोपाल में इस्थे जन संक्या जनसंक्या की विधिदर में दुत्य सतान पर भोपाल पितम पर इंदों सरवादिक साक्षरता महिला स़र्ड़ गरीन जनसंक्या वला झिला पंडित KUNJलाल那麼ी प्लिस याथ थां जेल अनुसंधार एभंब्सिक्षेश्चन सस्थान बोपाल में एशिया की पहली बड़ी जिलादालत का है इन भारत बभाद मिचती थे इंद्रा गांध्य पिधान्सा बभाद भाद मिचती थे परियाबास बभंग बोबाद मिचती थे देश का पहला मोडल विलेड बेंट बुपाल के हमीदिया आस्पताल में इस्ति थै है संग्रालाओं की बात करें तो दुसेंद कुमार पांडुली पियर प्राक्तिक बिख्ञान संग्रालाई विडला मियूजियम मादाउ सप्रेट पत्तिकारता राज शंग्राले, दूर संचार संग्राले इंद्रा गांदी बानो संग्राल है कहां इस थे थे भुपाल मिले परेटक इस्थलों की बाग करें भुपाल के तो इसमें नवाव हसन सिद्धिकी का मकबरा वन बिहार राष्टी उद्ध्यान गोहर महल ताजल मस्जिद भारत की सरवादिक बैठक चमता वाली मस्जिद है सबसे छोटी मस्जिद डाई सीडी अकार गुडिया का घर इसलाम नगर का किला कमला पार्क, विडला मंदिर मचली घर, सामस गड़ जैन थी थे सभी भुपाल में थे गुमसुद्दीन, शाह द्वारा निर्मे जामा मस्जिद यहीं इस्ते थे पित्थम राष्टियर सेलिंग स्कूल की सुरुवाद दोहजार च्छे में भुपाल की बड़ी जील में की गई थी ओद्देवगों की बात करें तो भारत हैवी एलेक्टिकल बेल 1960 की इस्तापना बेटिन की सही हुख से की गई थी मेदा मिल ठीक गई है भुपाल में ही इस्ते थे रेलवे कौच फेक्टरी, निसांद पुरा सोया बिस्कुट बनाने का कार खाना भी भुपाल जिले में ही इस्ते थे MCF, मास्टर फैसिलिटी सेंटर दोहजार साथ में इस रोर द्वारां पॉफगरे नियंदर के अंद स्था पर गोसित किया गया है भुपाल ठीक आँगे बात रहें एज है एज एस ए डी टी एल हाई सेंसिटिव एनिमल डिस डिसीज, टेस्टिंग लेवल्टी भारत की एकमाद भुपाल में इस्ते थे सिमेंट, सीमेट स्टेट इंस्टिटुट अफ एजूकेशनल मेनेजमेंट एंड टैनिंग सेंटर की स्थापना दिसंबर 2009 में भुपाल में ही की गई थी भुपाल इस्तित मद्पिदेश उद्दोगी विकास निगम की स्थापना सन 1965 में भुई थी नरोन्हा त्विसासमेक अकादमी भुपाल में साइं का छेत्रिय कार्याल है गोरागाउं भुपाल में मद्पिदेश का पहला परयावन नयाल है भुपाल में एसवाग इस्टेडियम भुपाल में भारस सरकार का केंद्रिय किरसी अभियानत की संस्थान भुपाल में फित्थम टीवी स्ट्रोडियो भुपाल में इस्तिते संजीवनी संस्थान भी भुपाल में इस्तिते देश का फितम आबदा प्रिबंदन सहस्तान भोपाल में। सरोजी नाइडू स्विध्याले वहपाल में इस्ते थे माप तौल पिसीक्षन सरस्तान वहपाल में इस्ते थे वहपाल से पाँच पहाडियों पर वसा हुआ है तिर बात करेंगे इस अंगला जिला है हमारा साक्षरता है दर है 70.31 लिंगनपाथ है 908 मेला यहां लगता है सलक सलकनपोर मेला सिहोर में उद्ध्यों बुधनी में रेलबे स्लीफर बनाने का कार खाना है गोपाल सुगर मिल्स सिहोर में नदियों की बात करें तो आश्टा तैसिल से पारवति नदी कोलार नदी का सिहोर जिले के गोफालपूर में सिद्ध गड़िस मंदिर इस्तित है देश का पहला आवासी अखेल विध्या विध्याल है कहा है से होर में टैक्टर फिसिक्छन के अनन्द वोधिनी में है सेहोर का पूर्ण नाम है सिद्ध पूर सेवान नधी के तट के नाम पर ठीक देख रहा हूं लोग पूर्व मुकमंत्री स्ट्री सब्रासिंग चौन बुधनी से बिधायक हैं ता सेहोर इनका विराज जिला है पान गुडारिया बुधनी से असोग के अभिलेख प्राप्त हुए है सारू मारू की प्रिसित गुफाएं बढ़िया केडी का रामलला मंदिर सेहोर में ही से थे अंगला जिला है वोपाल संभाग में विधीशा कौन सा विधीशा जनसंग्या है 14,58,875 विधीशा की यहां का छेथफाल है 7,321 किलोमीटर साक्षर्टा जहर है 70.5 विधीशा 896 लिंगन पात है विधीशा का प्राचिन नाम है विधीशा की भेल साफ महा मालिस्तान यह बेशनअगर ट्री उद्द्योगों की बात परें विधीशा में तो वनस्पति गी उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द इस्ते थे ग्यास ग्यारसफोर का मालादीवी मंदिर है विदीशा में भागवद धर्म से संबंदित हेलियोडोरस का गरुन स्तम्ग भी बेशनगर में है हसल की बाद करने तो विदीशा में चना अधिक होता है सम्राठ असोग सागर हलाली डैम पर्यू इन्ना विदीशा में इस्ते थे समर्णा असो एंजिनरिंग कॉलेज भी विदीशा में और वाई विसिद मंडी यह भी विदीशा में उननी सो बावन में तच्कालीन डाशकुती राजिंद को फिरसाथ द्वारा इसका नाम विदीशा गोसित किया गया वहरंग जेब के काल में विदीशा का नाम आलम गिरपूर है ठीक है फिर बात करते हैं रायसेंड मोपाल संभाग में अंगला जिला है रायसेंड रायसेंड साक्षरतादर है यहां की रायसेंड की तेहतर दसंभलग जीरो किती सथ लिंगनपाथ है रायसेंड का 901 और दोगिक महत्तु का जला है रायसेंड उद्द्दीव देश की पहली फाइबर ऑप्टिकल फैक्टरी है मत्पदेश का दूसरा फिरमोग छित है दवा पिसित है रायसेंड बे इन्दो 55 फैक्टरी असिया की पहली प्धरी ति देर रायसेंड में इस्तित है नदी की बात कहने है तो रायसेंड कि कुम्रा जाहों से बैतबा नदी निकलती है यहाँ रातापानी टाइगर प्रोजेक्ट इस्ते थे अब भ्यारन ठीक है रायसेन में विस्व धरोहर सूची साची इस्तु बहुत जगत की पवित नगरी भीमबेट का विस्व का पहला सेलास है यही इस्ते थे रायसेन विस्व का सबसे बड़ा सिविलिंग भोजपुर में मकण संक्राती सिवरात रीवा वसंद पंचीवी पर मेला लगता है इसे पूर्व का सौमनात करते हैं काम खेडा मोगल काली पिसासनिक मुख्याला यह रायसन में गिन्नोर विएड का किला रायसन में साची के बारे में ब विसाल प्रवेश्द्वार एक बहुत बिहार सतधार इस्तूप भी साँची में इस्तितिति है विसाल पासाण पर निरमित का टोरा बिच्चूओं का बोजान इसी में बनता था गुप कालीन मंदिर के भगनवाव से साँची में इस्तितितिति है प्रातात्विक संग्राले सांची में फिर भोपाल संभाग में अंगला जिला होगा हमारा राजगर्द जनसंग क्या कितनी है राजगर्द की 15,45,814 चितफल है 6,153 बड़ किलोमीटर साक्षा तर्दर है राजगर्द की साक्षा तर्दर है 16,2 2,30 लिंगन पात है 956 नरसिंगर्द अभ्यारन है राजगर्द परेटंग इस्तलों की बात करें तो नरसिंगर्द का फिला जालिया माता मंदि धरेल पाड़ी का पसूपतिनात मंदि खोजडी महादेव मंदि भामगर्द का अनुमान मंदि राजगर्द में राजगर्द देश का पहला ऐसा जिला है जिसने पित्थक मानों विकास पिती पिदन पिती वदन पिस्तुत किया है मदि पितिस का सरवादी करेगिस्थान बाला जिला है राजगर्द व्यवरा को राष्टी राजमा का चौरा चौराह का जाता है राजवड की नर्सिंग गड़ तैसील में चिडी को खेल चिडी को चील वन जीब अभ्यारन के अंदर इस्तित है नर्सिंग गड़ को कस्मीर एमालवा कहते हैं राजगड में इस्तित हैं ठीक आंगे बात करें होसंगाबाद संभाग में तीन जिले हैं होसंगाबाद हरदा वैतुल चील तुछ सबसे पहले बात करते हैं इसे होसंगाबाद संभाग को नरवदा को पुरम भी बोलते हैं ठीक तु सबसे पहले बात करते हैं हम लोग होसंगाबाद जिले की ठीट तो इसकी जनसंग क्या 12,41,350 और होसंगाबाद का छेतफल की बात करें तो छेतफल इसका साथ 6,773 किलोमीटर साक्षरता है 75,33914 लिंगन पात है रिस्थापना इसकी नर्बदा नदी के तट फरिस्तित जिसे होसंगाब साय गौरी मांडू नरेश ने बसाया था वो देवगाउं की बात करें तो सिकॉर्टी फेफर मिल इस टेल सैंथ डॉलारिया में बिस्तावे थ रेसलपुर होसंगाबाद में ही इस्ते थे परटर इस्तलों की बात करें तो पच्छमडी सत्पोड़ा राष्टी उद्ध्यान पांडव गुफाएं तबावन सेठानी घाट संसेट पॉइंट और डचेज जल पे पात बोरी अभ्याबर यही है होसंगाबाद का संभा का नाम नर्वधापुरम कर दिया गया है होसंगाबाद सबसे अधिक सिंचेट जिला है भारत की दूसरी मदर दूडेरी पहली लिलाबती होस्पीटल मुंबई में दूसरी यही नर्वधापुरम होसंगाबाद जिले में है ठीक मद्धपिदेश का एकमात हेले स्टेशन मद्पिदेश का सबसे बड़ा किर्सी फार्म बावई में है यह माखनलाल चतुरवेडी का जनमीश्थी लीये । एटार्सी मद्धिदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंसन है, मद्धिदेश का पहला जैव आरक्चित मंडल पचमडी में है, फिसिद तावा कोईला चित भी होसंगबाद जिले में ही इस्ते थे, बुल्फ राम ठनिज के लिए फिसिद अगर गाउं होसंगबाद में ही इस्ते थे, मद्धिदेश का सबसे लंबा नदी पोल तावा नदी पर होसंगबाद में ही इस्ते थे, सिविल नियाला है ओनलाइन होने बालब पहला जिला है, आर्मी एजुक्रिशन कोर पचमडी में है, मेला राम जी, बाबा जी का मेला लगता है, नौफ आशाणी कालिक इस्तर, आदमगर, होसंगबाद जिले में ही इस्ते थे, होसंगबाद का ग्याहूं में पिती हेक्टर उत्पादन में देश में पहला इस्तान है, राज की दूसरी खुली जेल 2010 में इस्तापित हुई, फिर होसंगबाद संभाग में अंगला जिला है हमारा हर्दा, हर्दा की जन संख्या है पांच लाग सतर हजार चार सो पेंट सट, छेत फल की दरिश्टी से ये छेत फल में ह इसका 3334 किलोमीटर, साक्षरता है 72.535, इसका लिंगर पाथ है 935, हर्दा में काना बाबा का मेला लगता है सोडालपूर में, फरेटक इस्तलों की बात करें तो नेमा ओवर तीर्द, नर्वदा तटपर, मकडाई का किला यहीं इस्तित है, बोरी अभ्यारन हर्दा में ही इ याद रखना 2018, जब 2018 में जब निवाडी नया जिला बना है, तो सबसे छोटा छेतपल में और जनसंख्या में निवाडी जिला छोटा है, सरवादी कौसद जोद वाला जिला ही, हर्दा के प्रूफेसर महेस्त दत्मिस्स गांदी जी के अभिंग सहयोगी थे, 15 अगस्त उन संबाग में अंगला जिला है बैतूल, इसकी जनसंख्या है 15,75,365,362, इसका छेतफल है 10,43 बर किलोमीटर, साक्षरता है 68,930, लिंगरपाथ है 971, भारत का मद्ध बिंदु, फिशडा हुआ छेत जुवान अच्छा दे थे, बैतूल में कोर कु जनजाती पाई जाती है, बैतूल में ग्रेफाइड पाई जाता है, कोकुरू में कॉफी पैदा होती है, नदी की बात करें तापती नदी बैतूल जिले के, मुद्दाई तालाप से निकलती है, यहां मेला लगता है, भोपाली का मेला लगता है बैतूल में, अब्यारन की बात करें तो काली भी अब ब्हारन में भालूओं को संरक्चन किया जा रहा है फरेक्टक इस्तलों की बात करें तो मठार देओ सार्णी बालाजी मंदिर वैतुल में मुक्तागिरी जैन तीट इस्तल भी यही है ठीक है सालवडि नामक ठंडगरम पानी का इस्तरोद वस्चिभ गुपा वैतुल में ही इसते थे सारनी ता विद्धूत के लिए बेतुल में है आमला में बाईव सेना की सैनिक छावणी है पिदेश की संत्रा मंडी मुलताई बैतूल में ही इस्ते थे पसू बाजार के लिए पिसिद्ध है वेरूल बाजार जो बैतूल जिले में है वहन रख्चक तिती पिसी चण महाविद्ध्याल है बैस देही नामक बास की बड़ी मंडी भी यह है दोहजार पारे में पिथम सुक्त है अब बात करते हैं लोग संभाग कि अंगला संभाग है मारा जबलपूर्चंट यर्फ में बात करें तो जबलपूर maa जिले हैं जहबलपूर कट्नी सिवनी नरस combel वालगाच मंदला दिन चभादा देंड़री तो सबसे पहले बात करेंगा रहं जबलपूर neon news कि और शेतपल है 5210 बर किलूमीटर साक्षात दाहर है 81.30 सरवादिक है जो और लिंगन पात है 939 परेटक इस्थलों की बात करें तो मंदर महल 11.16 में बना 64 युगनी का मंदिर फिसन हारी की मडिया पीजन हरी जैनतीष्थ माला देवी मंदिर भेडागाट दुआधार जल्पेपाद जवलपुर में इस्थे थे तिग बा नामक गाउं में तिपूरी तिपूर सुंद्री देवी मा का पिसिध मंदिर तिगभा में गुप्तकालीन विशनु मंदिर वरेला में दुर्गाबती समाधी श्थे थे जवाली रिसी के नाम पर इसका नाम जवलपुर रखा गया है उद्द्यव की बात करें तो और डिनेंस फेक्टरी खमरिया जवलपूर में ही इस्ते थे, मत्पिदेश का मानक समय जवलपूर से लिया जाता है, मत्पिदेश उच नियालाई 1956 में जवलपूर में ही कोई थी इसके स्थाबना, जवलपूर को निया एक राध्धानी भी कहते हैं, रानी दुर्गावत्ती जवलपूर में ही इस्ते थे, महत्मा गांदी समुदाई विकास फिसीक्चन के जवलपूर में हैं, मत्पिदेश का पिथम किरसी विस्विद्ध्यालाई 1964 में, जवाहर लाल नहरू माः विस्विद्ध्यालाई जवलपूर में ही इस्ते थे, ति पुरी इतिहासिक नंगर थी तथा 1949 में Congress अधिवेशन हुआ रूपनात में अशोग का अब लेक मिला है जन्सांकी की दिरिश्ट्री से दूसरा बड़ा जिला है मद्धपे देश का सबसे साक्षर जिला है जबलपूर एक क्यासी देशमलो एक पिती सज जन्गणना दुहजार ग्यार एक इनुसर और महिला एंसी सी प्रिसिक्षण कॉलेज भी यहां भारती बन अनुसंदान जनस्थान टैनिंग सेंटर छेतिये का रहे हैं जबलपूर मैं देश का पिथम फुनर्वास विकलांग केंद भी जबलपूर में वर्ण डेगन डेग वर्नेस लागू करने वाला देश का पहला जिला है जबलपूर तिलवाड़ा नर्वदा नदी पर महतमागंदी की अस्तियां प्रवावित की गई थी परगी गाउं में रानी अवंती की वाई बांग नर्वदा नदी पर हैं मद्विदेश का दूतिय फसू चिकिस्सा महाविद्याल है जबलपूर में थल सेना का सस्त स्कूल भी जबलपूर में पश्चिमी मद्द रेलवे जबलपूर में जिसकी थापना एक अपरेल 2003 को की गई थी लकडी लकडी चीरने का मुख केंद जबलपूर में है किरसी अभियान्थ की महाविद्याल है जबलपूर में है जबलपूर आम जिला घोसेत हैं पिदेश में संसकार राधदानी किसे कहते हैं नियाएक राधदानी भी जबलपूर को कहते हैं और संसकार राधदानी भी ज जवलपूर को कहा जाता है सुबद्राक वमारी चौहान समारो जवलपूर में आयुजित होता है राज बिग्यान सिक्षा संस्तान जवलपूर में इस्तित है बात करते हैं जवलपूर समाग में अकला जिला है हमारा कटनी कौन सा कटनी की जनसंग है 12,92,42 इसका छेतफल है 4950 साक्षरता है बहत्तर प्रितिसर लिंगनपाथ है 952 इस्तापना हुई इसकी 1990 में जवल से जवलपूर से अलग करके कटनी बनाया गया था उपना में कटनी के चूना नंगरी मार्वल नंगरी यहां का रेलवे जंग्सन मुंडवारा की नाम से फिसिद्ध है उद्द्योग देश में चूने का सरवादी कुद्पादन कटनी में होता है कटनी में एक नदी है कैन नदी ठीक है देश की पल यह याद रखना आपको बहुत महत्तों देश की पहली किन्नर महापौर्व कमला जान यहीं की थी कटनी की ठीक है करनल इसलीमन ठगी पिथा का उनुलन करने वाला की नाम पर यह इसलीम इसलीम नावाद नगर कटनी जिले में है पर्याटन इस्थलों की बात करने तो बहु रीवन पिसिद धार्मी के बंपुरात्वाक पुरातात्विक इस्थल है जैन तीट कर सांती नाथ की बारे फिट उंची मूर्ती है यहां विलहारी पुसफा वट्टी नगर भी है रूपनाथ मौर कालीन इस्थल पाली भासा में असोक काविले पांच लिंगी सिप वितिमा तथा तीन पवित कुंड रामकुंड सीता कुंड लशमर्ण कुंड यह नहीं है टीक है टींग वान की बात करें तो गुप्त कालीन बंब्मा बलीपी का बलेख है जिन जहरी रंगीन चित्रिक चोदेव विसाल चट्टाने फिर गितिहासिक काल इस्थले यहां पिर अंगला हमारा जिला जवलपूर संभाग में सिवनी कौन सा है सिवनी इसकी जन्संग क्या है 13,89,131 इसका चेटफ़ल है 8,758 किलोमीटर साक्षरता है 72,31 लिंगन पाथ है 982 सिवनी समुद्री घोड़ी की आक्तिती बना बाला जिला है ठीड शिवनी को मद्पिदेश का लखनव कहा जाता है मद्पिदेश का लखनव किसी कहा जाता है स सिवनी जिले को सिवनी को भैरो थान का मेला लगता है सिवनी में 55 राष्टी उद्यान मोगली लेंड बनाये गया इसका नम प्रियेदर्शनी पार्क है काली मूच का चावल मावा वाटी के लिए लखना दौद पिसद है बैन गंगा नदी भी यहा है सिवनी में भीमगर ब और एसिया का सबसे बड़ा की चड़ बांद बना हुए मिट्टी का सिवनी से एन एच सेवन गुजरता है राष्टी इमार सिवनी का नाम करन बहुता आयात में उपलब्द सिवना नाम के ब्यक्च पर पढ़ा है इस ब्यक्च की लकड़ी से ढोलग बनती है सरकारी छेत का सबसे बड़ा सोयावीन कारखाना यहाए पितम पीपी आधारित मेडिकल कॉलेज सिवनी में पिस्तावित है बात करते हैं जवलपूर संभाग में अंगला जिला है बाला गाट बाला गाट की जनसंग क्या है सतरहलाग 1682 छेत फले 9229 किलومीटर साक्चरता है बालागाट की 1710.1 कि लिंगनिपाथ है 1021 36 गड़ और महराष्ट के साथ मद्विदेश की सीमा बनाता है बालागाट थी पहले यह जला सिकारियों का सरक के नाम से पिसिद्ध था बालागाट का इस्थानी ये नाम बुरहा या बुरा था नदिया या बैनगंगा और बागदेव हैं परेटक इस्थलों की बात करें बा धूती वांत बैनगंगा नदीपनिर में थे गांगूल पाराजल पेपात भी है लांजी का फिसिद्ध किला जैसे कल्चुरी वेंस के सासकों ने बनवाए बालागाट में ही कल्चुरी कालीन मंद्र भी है राम पायली नाम की तिहासे किस्थल चंदन नदी के तर परिस्थ थे हठटा नाम की तिहासे किस्थल वyasवडी व्याल्वरी मंद्र के लिए फिसिद्ध की वाला गाट धान उतपादक सी दिला है बालागाट नकसल प्रवाँच जिला है बालागाट फ्रवाविच व क्यां सबसे वड़ी भूमीगत मैंग्णी चान है बालागात में माश्य सरवादिक होता है मद्धिपितेश का सरवादिक लिंगनपा 1021 बाला जिला है पितेश का पित्थम बन राजिक महाविद्यालावी बालागाट में मलाजखंड तैसील तामा नगरी से तामा निकलता है हिंदोस्तान कोपर प्रोजेक्ट मलाजखंड में हैं फोरेस्ट कोलेज बालागाट मेर्स देते हैं जबलपूर संभाग में अंगला जिला होगा हमारा अंगला जिला है मंदला मंदला की जन्सन क्या है दस लाग चेंवन अजार नौसो पांच मंदला की साक्षरता है 66.930 ठीक और लिंगन पाथ है एक हजार आठ मंदला का पचीस मईद उन्निस वंठानमे में डिंडोरी को अलग पिथक कर जिला बनाए गया था मंदला चुटका में पर्माडू विद्धुध ग्रह फिस्ताभए थै बेगा चक 6ध यह परिश्चते थे दो राष्टी उद्यान वाला एक मात्त जला दो राष्टी उद्यानों वाला एक मात्त जला है यहां काना और जीवास में राष्टी उद्यान है अब भ्यारन की बात करें तो फॉसल्स उद्यान कुछ भाग दिन्डोरी में है जो कि पिदेश का सबसे छोटा राष्टी उद्या है काना किसली राष्टी उद्यान कहाना किसली राफ्टी उद्यान ये अस्थ ते यह CHARO गारटी मंड़्ला में हिस्ते थे यहां उद्धान का कुछ हिस्षा बंजर गार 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 पे सिस्था नर्वदा नदी से घ्राघा हुआ तथा इसे नदियों का दूइब भी कहा जाता है मंडला जिले की राम नगर तैसील पहले गौंड राजाओं की रायदानी थी सुतंता सैनावनी अवंती भाई यहीं की थी ठीक पिर जवलपूर संभाग में अंगला जिला हता है हमारा नरसिंगपूर कौन सा नरसिंगपूर की जनसंख्या है दस लाग 91,845 नरसिंगपूर का चेत फल है 5133 किलोमीटर साक्षरता है 75.730 लिंगनपात है 920 राज की मद्ध वलती जिला तथा केंदी बिंदू है में बर्मान मेला परयाटक इस्तलों की बात करें तो डमरू घाटी विसाज सिविलिंग के भीतर लगू सिविलिंग नरसिंगपूर का किला और बर्मान घाट यहीं इस्तित हैं जाट सरदाल द्वारा नरसिंग भगवान का विसाल मंदिर बनवाए गया था यहां बरहेटा महाभारत कालीन विराटनगरी है वल्ध थारी यहां पर भीमकुंड और अरजुनकुंड है पांड़मों ने यहीं पर सत्धारा निकाली थी तथा राजा बली की इस्तिली भी यहीं है वाची कीचक की विसाल मूर्ती है चौरागड गौड राजा संगराम सायद्वार निर अस्त्रम जोटे सुर लोधे सुर सिम मंदिर हन्वान टेकरी पारे के सिवलिंग है ब्रह्मंड घाट बर्मन बर्मान घाट मड़ी सागर नर्वदा तटफर उपस्तित ब्रह्मा जी की यग साला रानी दुर्गबती मंदिर हाती दर्वार दर्वाजा वाराय मूलती है हसल क से 1992 में प्राप्त कर चुका है नर्संगपुर में ही किसूर जील है ठीक फिर जवलपुर में हमारा अंगला जिला आता है चिदवाड़ा चिदवाड़ा की जनसन क्या है 20,90,922 चिदवाड़ा का 11,850 क्रिम्यूटर साक्षरता है चिदवाड़ा की 71.230 लिंग अनपात की बात करें तो 964 मद्विदेश का चिदफल की दृष्टी से सबसे बड़ा जिला है चिदवाड़ा मद्विदेश में कुल चिदफल का 3,8530 है चिदवाड़ा का नाम चिदव्यक्ष पाम तथा सिंगी की बहुतायाद की कारण चिदवाड़ा पर प्राचीन काल में पॉसले रगुजी तिती है के नांगपुराज का हिस्सा था छेदवाड़ा ठीक है ilot कि बादल कोई आधिवासी म्यूजियम स्थापना च्बाड़ा में इस्तत है 19 यह भी चिदवाड़ा में है पैंच राष्टी उद्ध्यान का कुछ भार चिदवाड़ा जली में है यहां कोर को जंजाती भी पाई जाती है कोईला तामा मैगनीच का उत्पादन होता है परेक्टक स्थलों की बात करें तो लिलाही गाउं की समीक कानन नदीप निर्मेद इस ते 60 फिट उची जलपे पात है अन्होनी सलफर युक्त गरम पहाड़ी है कजरना है इस अभी चिदवाड़ा ही जली में इस्तित है कपूर कपूर था कल्यार देवी का पिसित मंदर है पातालकूट चिदवाड़ा में इस्तित है तामिया तहसील में इस्तित सुदूर वन चेत है पातालकूट भारिया जन जाती का घर भी है घाटी का 1500 फिट निचला चेत है माना जाता है कि यहां से एक सुरंग पचमड़ी तक जाती है भारिया के साथ गौणों का भी निवास है पातालकूट विकास पराधीकान का मुख्याला है नगर वाड़ी अनिक जबलपूर संभाग में अंगला जिला होगा हमारा डिंडोरी जनसंख्या है साथ लाग चार हजार 524 इसका छितफल है साथ हजार 479 वर्किलूमीटर साक्षरता है 63.930 लिंगन पात है 1002 इस्थापना की बात करें तो 1908 में मंदला से पितक कर दिया गया था वरतमार में से कम जनसंख्या गहनत 94 व्यक्ति पिती वर्किलूमीटर वाला जिला है डिंडोरी लिंगन पात में 14 इस्थान इसका 1002 सरवाधी ग्रामीट जनसंख्या पितीसद वाला जिला है डिंडोरी नियूंतम संचित जिला है निडोरी दिनडोरी 36 गर राज से सटा हुआ पूरवी जिला है डिंडोरी डिंडोरी के परेयाटक स्थलों की बात करें हम पूरिव जीवास में राश्टी योध्यान जनजातिये नित्त की बात करने लोकनित सुगा कर्मा रीना विलमा यहीं बेगा यवम गॉंड जनजाती पाई जाती है सरेई पृपरिया इसका अधिकांचि राष्टी जीवास मुद्ध्यान के इंतरगत आता है अब बात करेंगे आंगे हम लोग सेहडोल संभाग की बारे में सेहडोल संभाग में कितने जिले हैं तीन कौन-कौन से सेहडोल उमरिया अनुपोर पहला जिला है हमारा सेहडोल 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 में दूर दरसन आकास वानी है सोहागपुर कौन छेत फिदेश का सबसे बड़ा कौन चेत है सेहडोल में जिले में जिले सेहडोल सेहडोल जिले नमकिस्तान पर आयए हमके परयत distract की बात करें सेहडोल की तो सेहडोल में पराचिन पिसिद बूड़ी देवी माता कमंदिर अंत्रा में कंकाली देवी मंदर में पिसिद नवरात्री मेरा लगता है वाडगंगा बटेसुन मंदिर कल्चुरी सासक युराज देव द्वारा निर्वित कराएगा रिलाइंस गुरोफ द्वारा सेल गैस सैंत स्था पे थे यहां यूरेनियम खनेजबाला राज का एक मात्र जिला है सहडोल सब्द सहस्त डोल से बना है जिसका अरत हजारों तालाब से महाभारत गरंत में जिस बिराट नगर का उलेक है वह है सहडोल जिला ठीक है तो यह सहड अंगला हमारा जिला होगा अनुपुर को कौन सा है अनुपुर की जनसंक्या की बात करें तो इसकी जनसंक्या 7,49,236 छेतफल है अनुपुर का 3,701 बरक किलोमीटर और जनसाख्षरता है अनुपुर की सरसट दिसमलोव 9,30 लिंगनपात है 976 इस थापना इसकी वही 15 एकस् इनको सहडोल से अलग करके बनाए गया था अनुपुर परटक स्थलों की बात करें तो माई की बगिया सोन मोडा नौगराय मंदिर कबीर चबूतरा जलेसुर महामंद्र देव मंदिर आदीनात मंदिर धरेगूर रिसी की गुपा सती मंदिर यहां इस थे हैं कपिल धारा ज इतने वेनको च। देखं़े कर beta और भिडिव डिवद्य घी यह कंटक महाकालसरी में वपस्तिके लिश्टेशन है नदियों की बात करें तो अमर्कंटक से तीन नदिया निकलती है नर्वदा, सौन जोहिला, संबू धारा एबं दुर्गा धारा, नर्वदा, नदी की दो जलदारा हैं, जो अमरकंटक की पहाड़ी में इस्तित हैं, खनिच की बात करें तो वॉकसाइड यहां है, अमरकंटक में, चचाई जल, चचाई, थर्मल पावर स्टेशन है, अमरकंट में, अमरकंटक को पवित नगर घोसित किया गया है, नर्वदा मंदिर, अमरकंटक की पहाड़ी परिस्तित, इस मंदिर को नांकुर के भौसले राजा, राजाओं द्वारा निर्मित है, जबकि रेवा के बगेर राजा गुलाब सिंग द्वारा परिक्मा इस्तल निर्मित कराया गया, यह 20 मंदिरों का समूर है, इस में महेंदनात और पातालिस और मंदिर कल्चुरी सासकों द्वारा निमेत है, जैन धरम का महाकुम हमरकंटक में आयोजित किया गया, यहाँ पर आधिनात जैन तीजितकर की सबसे बड़ी अश्टधातू की पीतमाश्तित थे, अ लाक चर्ता की बात करें, तो 65.930 है, लिंगनपाथ है, 950, उननी सो न्ठानवे में सहेडोल से पितक करके बनाया गया था, का उमरिया, लाक से चपड़ी बनाने का सासकिया कार खाना है, पन पठा नाम कोईला चेत भी है उमरिया में, जोहिला कोईला गाटी भी है उमरिया अब बात करेंगे हम लोग रीवा संभाग की बारे में, कुन सा? चलिए तो रीवा संभाग में कितने जले हैं? चार, कौन-कौन से? रीवा, सीधी, सतना, सिंग, रॉली, ठीक है? तो सबसे पहले बात करते हैं रीवा के बारे में, रीवा की जनसंख्या देखते हैं तो 23,65,106 है, और 6 फल है रीवा का, 6314 बर किलूमीटर, 6314 बर और साफ्च्छा दर की बात करें तो 71 फल है, लिंग अनपात है, 931, रीवा उत्तर फिजदेश से सटा हुआ जिला है, रीवा के उपनाम है, सफेद सेरों की भूमी, वबिंद फिजदेश की राध्धानी, यहां खनिज फदाज पाए जाते हैं, खनिज, जिपसम, चुना, पत्थर हरसॉंट, वॉकसाइड, डॉलोमाइट, गेरू, आदि, जल पे पात की बात करें तो वीहर नदी पर चचाई जल पे पात है, के उटी, वहुटी जल पे पात है, उद्धेवं की बात करें तो सिबेंट, कत्था उद्धेव, सर्वादी ग्रामीड जन्संख्या वा रीवा में आम अनुसंदान केंद गोविंदगड रीवा में ही इस्ते थे बात करते हैं हम लोग कि आंगे तॉन्स जल्प विद्धुत सिर्मौर जो रीवा में ही है और रीवा का पूर्व नाम है भया यहां की राजा रामचंद की दरबार में तन्ना मित्ता मित्रा तांसें था रीवा के जिले काकार तिर्भुजाकार है ठाको रडमसिंग इस्टेडियम भी रीवा में 1950 में बिंद फिदेश से अलग होकर रीवा बना फुलिस मोटर वर्क्सवब भी रीवा में पुलिस वाहन पिसीक छंकेंद भी रीवा में अलसी की उत्पादर में रीवा जिला अब्बल है अलसी राज की सतना होसंगाबाद मुरेना आधी जिलों में भी उत्पादित की जा चारहजार आठसो इंक्यावन वर्क किलूमीटर और साक्षरता है यहां सीदी में 64.430 लिंगनपाथ है नोसो संतावन संजय गांदी राष्टी वद्यान जिसे 2007 में प्रोजेक्ट टाइगर में सामिल किया गया यह सीदी में ही है सौन अभ्यारन एभी सीदी में सीदी की भ अधुमी कहते हैं चोरहट पूर मुकमंत्री अर्जुन सींग का ग्रेचेत था यहीं बगदरा और डूबरी फिसिद्ध कोईला ख़दान सीडी में कोरंडम खनेच का उतपात भी यहीं होता है तर रिवा संभाग में अंगला जिला है हमारा सिंग रॉली कौन सा सिंग रॉली सिंग रॉली की जन्संग क्या है 11,78,273 छेथ फले सीद्ध सिंग रॉली का 5,675 किलूमीटर साक्षरता है साक्षरता दर 60,430 920 है यहां का लिंगन बाद 24 मई 2008 में सीधी से अलग होकर सिंग रॉली जिला बना इस सरबादिक पूर भी जिला है याद रुकना सिंग रॉली का जिला मुख्याल है बेडन है जिसे राजिकी उर्जा राध्धानी भी कहा जाता है बिंध्यान चलता बिंदूत के अंद बे जिले के कुछ हिस्से को अलग करके सिंग्रॉली जिले को बनाया गया था जिसमें तीन तहसीले हैं सिंग्रॉली देवसर चिंतरंगी इसकी सीशा सीमा 36 गड़ के कोरिया जिले और उत्तरपिदिस के सौनवद्ध जिले से लगती है एंटी पीसी का 4000 मेगाबाट का सकती सयंत इस्थापे थे यहां मारा की गुफाएं भी सिंग्रॉली में सरवादिक कुएला राजस सिंग्रॉली से प्राप्त होता है इस छेत्त से राष्टिये खनिजविकास प्राधिकर्ण से 1963 से उत्तखनन कर रही है सथी स्थी के लिए विशिश नियाला भी सिंग्रॉली में साड़े ब्यासी डिग्री देशांतर रहा यहां से गुजर्तिये सिंग्रॉली से याद रुपना थिर बात करते हैं रिवा जला में रिवा संभाग में अंगला जला है सतना सतना की जनसन क्या कितनी है 22,28935 छेत् सर्था सतना की बहत तर्द समलों तीन पिति सद लिंगन पात है 926 उद्धेव हैं सेमेंट उद्धेव जेपी सिमेंट एबं बिढी उद्धेव मेला लगता है चित्तकूट में गधा मेला लगता है ठीक है याद रखिए चित्तकूट का कुछ वह यूवी में आता है और जिला है यहां मंदाकनी इभं गुप्त गोदावरी नदी चित्तकूट जल पर पात मंदाकनी नदी पर इस्ते थे यहां इस पर टिक सिला भी है सती अन्सुया वह अत्री रिसी कास्रम भी आए भरहूत इस तो कि कुछ अलेल अलेक्जेंडर कनिंगम ने की थी चित्तकूट को पविद्य नंगर घोसित किया गा राम ववन तोसी चंग्राला यह चित्तकूट में ही इस्ते थे ठीक है चित्तकूट में महतमा गांदी ग्रामोदर इस्ती थे जिसके संस्थापक नाना जी देशमुक थे याद रखिए 2019 में नाना जी देशमुक को भारत रतन दिया गय जी नाना जी देश्मुक और भूपेंद हजाय का भूपेंद हजारी का ठीक विकलांग विस्विध्याल है कहा है चितकूट में अलावद्दीन खान संगी का अकादमी कहा है मेहर यह भी सतनाई जली में अब बात करना हैं लोगों को संभाग सागर संभाग के बारे संभाग के बारे में आप लोगों कुछ जानकारी दे देने सामन कि इसमें पहले पांच जिले सामिल थे लेकिन कya होगा कि निवाडी जो नया जिला बना ए टीक मगर से अलग करके तो इसमें छह जिले हो गए सामिल ठीक है निवाडी भी कहा है संगर में सागर संभाग में पहला जिला देखते हैं सागर की बारे में सागर की जनसंग क्या है 23,78,000 चार्स उन्ठाउन और चेत्वल है सागर का 10,252 किलूमीटर और इसके साक्षर्ता की बात करें तो 76,353 और यहां का लिंगन पाथ है 893 साथ जिलों से घिरा हुआ जिला है सागर सागर में सागर में धमोनी ओर्ष लगता है और नौरा देही अभ्यारन सागर में ही इस्तित थे यूनिवेसिटियों की बात करें तो स्वामी विवेकानन प्राइवेट विश्विध्याल है और हरी सींग गौर विश्विध्याल है जो सागर में ही है याद रखना पिदेश की सबसे पुरानी विश्विध्याल है यूनिवेसिटी है हरी सींग गौर विश्विध्याल है जबाहर लाल नहरू राज फुलिस अकादमी भी यह है महार रेजिमेंट का मुख्या लेवी सागर में बीना तहसील के आगा सौद में ओमान के सहयोग से रिफाइनरी लगाई गई है इस्टील कॉंपलेक्स सागर में कीट नासक सैंत बीना सागर में यह सते सागर में एरन अभिलेक्स सागर में सती पिथा का पिथम अभिलेक्स मिला इवं समुद्गुप्त का सौभोग नगर परेटक इस्तलों की बात करें तो मंगल गिरी जैनतीज तिस्तल है राहतगर तथा गड़ कोटा का किलाव ही है स्वान एयोजना जुलाई 2009 में सागर जिले में सुरू की गई थी बुंदेलखंड विकास फिरादी केन का मुख्याल है सागर ही है सठर नामक अजन जाती इसी जिले में पाई जाती है ठी बात करते हैं च्छतर पूर जिले की बारे में सागर संबाग में च्छतर पूर जिले की सत्रे लाग बासट हजार तीन सो पचत्तर चेतफल है च्छतर पूर का आठ हजार छेसो सतासी साक्षरता है 63.27 पितिसट और च्छतर पूर का लिंगन पाथ है 883 से चंदेस आसकों की राधधानी होने के कारण च्छतर पूर को जिजाक भुकती कहा जाता था राजा चसाल की नाम पर इसका नाम च्छतर पूर पढ़ा जल विहारी का मेला च्छतर पूर में लगता है जल विहारी का मेला कहां लगता है छतरपुर में परेटया ने स्थलों की बात करें तो खजराहो दोवेला संग्राले मंदर समोगों के लिए पिसिद्ध नौगाओं पांडव पिरपात रंग रंगव जील बेनी सागर बांध इत्यादी खनिश की बात करें तो पायरोफाइट डाइसपूर चतरपुर में हीरे के भंडार गयात हुए हैं ठीक है अब बात करें खजराहो चतरपुर जिले में ही इस्तित्य खजराहो यूनेसको द्वारा मद्पिदेश के खजराहो के मंदिर को फिस धरुवर सूची में जोड़ा गया है 1986 में चंदेल कालीन ग्यारवी सितापदी के अनेक मंदरों का समूव है जिनमें कंदरिया मादेव चोंसटीगूनी मंदिर चित्गुप्त मंदिर बिस्सुनात मंदिर लश्मण मंदिर पारसुनात मंदिर आदिनात मंदिर चत्रभी मंदिर प्रमुके आदिवासी संगराले खजराहो में इस्ते थे सागर संभाग में अंगला जिला है हमारा टीकमगड ठीक है कौन साइट टीकमगड इसके टीकमगड की जनसंग क्या कितनी है चौदै लाग 45,166 चेतफल केतना है टीकमगड का पाँच हजार अरतालीस वर किलोमीटर साक्षरता कितनी है 61.430 लिंगनपाथ 901 याद रखिए टीकमगड के बारे में टीकमगड से अलग करके ही निवाडी नया जिला बनाए गया है ऑक्टूबर 2018 में तो याद रखना सबसे जनसंख्या और छेतफल की दृष्टी से सबसे चोटा जिला है निवाडी ठीक है कितनी जनसंख्या है लगबग 4,001,000 के करीब और छेतफल इसका 1318 वर किलोमीटर ठीक है लगबग यहां के पहले एस्पी है मुकिस कुमार स्रीवास्तों और आई य ए लगब के बात करें तो तलव और प्रवतों का जलाः बोला जाता है ठीक है मगड को बुंदेलों की सौरी भूमी लोक कभी हो इसरुवी जगनिक घाग की भूमी भी कहा जाता है फरेटक इस्तलों की बात करें तो बैत्वा के किनारे बुंदेला बंस की राध्धानी और और्चा में सहीद इसमार्ग एवं राम राजा का पिसिद मंदिर याद रखना अब ये दोनों और चा का राम राजा मंदिर निवारी जिले में आने लगे हैं ठीक है जब से निवारी नया जिला बनाए जटा संकरतीत कोकडेशोर मंदिर जहां सिबलिंग का कारपिती वस रामाएड संगराले इस्तापित है ओर्चा को मद्पेदेश की अयुद्ध्य नंगरी कहा जाता है सरवादिक तालावां वाला जिला यहां के सभी चंदेल कालीन तालावों को निर्मार बिग्यानिक तरी सिक्के से हुए है जिसमें एक तालाव का पानी दूसरे तालाव मे अंदरूनी धंग से चला जाता है अब बात करते हैं लोग दमोव की बारे में साब अगर संभाग में अंगला जिला है दमोव दमोव की जैंसंख्या है दमोव की 12,64,219 इसका छितफल है 7,306,306 बर किलो मीटर साक्षरता है लिंगन पात है 910 रानी दमेंती की नाम पर दमोव का नाम रखा गया है पासाण कालीन इस्थल सिग रामपूर गाटी है ही इसते थे बहसा गाओं के पास निदान कुंड नामक जल्पेपाद भी है है रानी दुरगावती अभ्यारन नापारा पिकनिक स्पोट ये भी दमो जिले में ही इसते थे नरसिंगर में लाइम इस्टोन है डाइमंड सेमेंट की फेक्टरी दमोव जिले में ही इसते थे पीतल के समान के लिए पिसिद्ध है पीतर नंगरी भी बहते हैं ऐसे दमोव को मद्यपिदेश में सरवादीक बाल सिरमिक दमोव जिले में चंदेलोग बतियागड का किला दमो फार्सियन बास्तुकला का उधारन है दमो से करतब नामक समाचर पत्त पिकासित होता है पत्कार मादव सफरे चित्कार सेद हिदर रजा इसी जिली में संबन देते हैं सिंगर गड में गुलाबों से जीलें बात करें पन्ना की किस पन्ना जिले की सागर संभाग में अंगला जिला है पन्ना पन्ना की जनसंग क्या है 10,16,520 छित्फल है 7,135 किलोमीटर साक्षर तादर है 64.8 लिंगन पाथ है 905 हीरा उत्खनन के लिए पन्ना विश्विशिद्य है जून 2009 से एन एम डीसी ने हीरा खनन पुना शुरूं किया पितीवस 80,000 करेट उत्पादित्य है पन्ना जले की अज़यकर तैसील छित्फल की दृष्टी से पिदेश की सबसे चोटी तैसील है पन्ना में टी हाॉस भी है, पुरेना में सिमेंट उद्दों के कैंद है, अभ्हारन गंग terror भी है यही है पन्ना में टीर पन्ना राष्टी उद्ध्यान जो पन्ना वा चतरपुर जिले में विस्तित है यह पिदेश का पांचवा टाइगर रिजर्ब है केन नदी इस उद्ध्यान से गुजरती है जहां केन घड़याल अभ्यारन भी है आवला के अधिक उत्पादन के कारण पन्ना जिले को आवला जिला भी गुशित किया गया है पांड़ो जल्पिपात यही है ठीक है पन्ना में पिषद बल्देव मंदिर लंदन इस्तित फ्लांस के थिडर सेड़ी में बना इटालियन विसिसक मांडली की निरधिसन में किलकला नदीक की तटवत पदमावति यब अबड़ी देवी ग्वालीयर संभाग में कोन-कोन से ज़ली सामिले ग्वालीयर स्विकृरी झुना असुकनगर दतिया तो सबसे पहले बात करते हैं ग्वालीयर के बारे में ग्वालीयर कि जनसंग क्या है बीस लाग बतीस जार चातीस वो चेत फल है 4560 किलूमेटर साक्षरता दर है यहां गुवालियर में 46.7 पी 30 लिंगन पाथ है 864 लिंगन पाथ कितना है गुवालियर का 864 इस्थापना की बात करें तो तो राजा सुलसें पवित्थ संत गुवालिया या गालाव रिसी की सब्माद में आठवी सितापदी में इसकी इस्थापना की पर larva की इस्थाना की बात करें पर जैनमूर्थी तेली का मंदिर यह दैविट से लिगा है मंदिर ठीक है तेली का सूर मंदिर उडिशा के सूर मंदिर की नकल है उद्धों भी बात करने तो दिया सलाई के डिब्बे बनाने का कारखाना चीनी मिट्टी एवं बिस्कुट उद्देव भी ग्वालियर में है मद्वेप देश का सबसे बड़ा व्यापारीक मेला लगता है धगर्जरा गजरा जरा गज्रार्थर्य मेरिटी कल्लीज भी ग्वालियर में थो आँए भी बात करते हैं मद्वेप देश करा जस्तन्र मुख्य है महालेकाकर का कारया persuade में ही इससले सब्सक्राइब देश का देश का पित्थम एडवोकेट टैनिंग सेंटर ग्वालियर में इस्थित्त है 31 अक्टूबर 2009 को इसकी स्थावन पटवारी फिसीक्षन केंद भी ग्वालियर में गाटी गाटी गाओं अभ्यारन जिसमें सौन चिडिया का संरक्षन किया जा रहा है एक ग्वालियर जिले में ही इस्तित्त है ठीक है संगीत संगीत समराट तांसें का मकबरा ग्वालियर में जहां पर तांसें समारोग कायोजन किया जाता है जबकि तांसें की जनम इस तलिए बेहट सरोध घर के नाम से स्ताफित संगराल है जिसे उस्ताद हापिज अली खान के पिराचीन घर में इस्ताफित किया गया है ग्वालियर का किला निर्माता है इसके सूरसें किलों का रतन या जिब्राल्टर कहा जाता है से बाबन ने संग्यादी थी पूर्व में ग्वालियर मद्ध प्रांद की राधनी था दातावंदी छोड गुरुद्वारा में छटवे गुरु अरोगोविंद को जहांगी ने दो साल की कैद में रखा था किले के अंदर ही इस इस्तान पर गुरुद्वारा है ठीक है बात क हुआ रंगमंच बेजाताल ग्वालियर में इस्ते थे उच्टम नियाल है जवलपूर की एक खंड फीट इंदर में और दूसरी ग्वालियर में ठीक है मानसिक चिकसा संस्थान ग्वालियर इंदर में है अब विस्विध्यालाओं की बात करें तो जीवाजी जो संगीत विस्विध्यालाओं ग्वालियर में 2008 में इस्तापित किया गया विजया राजे सिंधिया किरसी विस्विध्यालाओं 2008 में इस्तापित किया गया था आंगे बात करते हैं ग्वालियर संभाग में अंगला जिला है मारा सिवपूरी सिवपूरी की जनसंग क्या है सत् 26,050 छित फले सिवपुरी का 10,278 बर किलूमीटर कितना 10,278 बर किलूमीटर साख़चता है सिवपुरी की 62.5 पितीसर लिंगन पाथे 877 मेला की बार करते हैं पीर बुधान का मेला लगता है सिवपुरी में मादव राष्टी उद्यान में जौर्ज केसल भवन भी इस्तिते थे अब भैरन करेरा भैरन जहां सोंच डिया का सनक्षन किया जा रहा है इस उद्यान से राष्टी राजमार्ग तीन गुजाजता है मनिहारी नदी पर सांक सागर एव मादव सागर बांधिश्तिते थे 2010 में शिवपुरी को मद्ध पिदेश का पहला परेयटन शहर घोसित किया गया परेयटक स्थल सिवपुरी में नर्वर का किला, तत्या टोपी की समाधी, सिंधिया परीवार की चत्रिया, टाइगे सफारी सिवपुरी में राष्टी ये राजमाक्तिन गुजरता है सिवपुरी से पूर्व में इसका नाम सिवपुरी था कथा बनाने का कारखाना भी यहीं सिवपुरी में है ठीक? कथा बनाने का कारखाना यहीं पर है सिवपुरी को भगवान सिवप की नगरी कहा जाता है राज का पहला पर्माडू विद्धुद गिरह भीमपूर में पिस्तावित है मदविदेशन में नियुनतम ताबमान सिवपुरी में ही पाय जाता है बात करें गुना गुना की जन संक्या है वारे लाग एकतालीस अजार पाससो उननीच छेतफल है चाहजार चारसो पचासी बर किलोमीटर साक्षरत अदर है त्रेसट दसमलो दो की तीसद लिंगन पाथ है नो सो बारे मेला तेजा जी का मेला लगता है यहां गुना में उद्योग में विजय पूर में गेल कंपनी है नेशनल फैर्टिलाइजर्स विजय नंगर विजय पूर गुना जिले में जिसे अमेरिका एबं इटली के सहयोग से स्थापित किया गया था भू ग्रैदूर संचार अनवेशन केंद गुना जिले में ही है हजीरा, विजय पूर, जगदीशपूर फाइफ लाइन यहीं से निगलती है फिराचिन काल में गुना अबंती राजी का हिस्सा तथा अठारवी सिताब्दी में राधागर रियासत का हिस्सा थी 1949 में गठित मद्ध प्रांद के सोले जिलों में एक गुना जिला भी था कुम राज गुना की महत्पूर गल्ला मंडी है राधागर में दिगवजय सिंग, याद रखना है नहीं राधागर में दिगवजय सिंग का गाउं के पूर्मुकमन द्रीमद प्रिशके ठीक है वजरंग गड़ में प्राचीन किला हिंदू विवम जैन धरम से संबंदीत पिसित दिस्तल है अब बात करते हैं गुवाली इर संबाग में अंगला जिला है मारो असोखनगर असोखनगर की जन्संग क्या है आठ लाग पेंतालीस जार एक तालीस छेत फल है चार अजार चैसोचेतरवा किलूमीटर साक्षरता दर है यहां की 66.4 पितीस है लिंगन पाद नौसोचार है इस्तापना इसकी असोखनगर की 15 अगस्त 2003 को गुणा से अलग करके बनाए गया था और चैन्देरी की फिसिद किलाभी यही है चैन्देरी का ठीक चैन्देरी की साड़ियों के लिए फिसिद है चैन्देरी ठीक चैन्देरी में बीजू वाबरा संगीतकार की समाधी भी है मौंगावली में खुली जेल भी है असोक नगर में आनंदपूर आस्रम यहीं पर रिस्ते थे असोक नगर जिला पार्वती और बैत्वा नदी का जल विभाजक है चंदरी साडी पेटेंट कराने बाले मद्धिदिस का पहला राज है मौल बांध कोच बांध पार्वती नदी पर है असोक मौर के नाम पर जिले का नाम पड़ा सिंद्वा बैत्वा नदी के मद्ध त्रिकाल मंदिर में 24 जेन तीर्थ कर रहे फरेटन इस्तलों की बात करने तो लबकुस जनम इस्तल दुवान जन चित सहयोग संपदाय का चंदल मट चंदेरी में बादल महल गोसक महल हैं असोक नगर में ईसागर चंदेरी बा मुगावली तैसिले इस जिले में आती हैं फिर बात करते हैं दतिया की बारे में दतिया की जनसंग क्या है साथ लाग श्यासी जार शास्तो चंववन च्छेतफल है दतिया का 2691 किलोमीटर साक्षरता है 72.630 लेंगनपाथ है 873 दतिया का इसका दतिया का पुराची नाम है दिलीफ नगर वीर सिंग मुंदेला द्वारा उन सत्रवी सता बद्वाबदी में साथ मंजिला सत्गंडा महल का निर्मार कराये गया इसे पुराना महल हवा महल खेत्री महल भी कहा जाता है फिदेश का सरवाधिक सिंचित जला है 703 दतिया गोड़ जरा से असोक के अब लेक पराबत हुए है जहां असोक का नाम असोक मिलता है दतिया मे पीतामरा पीट भी इस्तित है सक्ति भी रतनगड माता का फिसिद मंदर कहा है रतंगर का माता का फिशिद मद्नर है दतिया में जैनों के तीरित इस्थल सौनागरी भी यही है चेतफल की दिरिष्टी से सबसे छोटा जिला था जब तक निवाडी गटित नहीं हुआ था ठीक है अब छोटा सबसे निवाडी है कुंदेरो सिंग संगीत कॉलेज भी यही है अनिक मंद्रों के कारण दतिया को लगु बिंद्रावन की संग्या दी गई है वगला मुखी देवी धुमावती देवी मंद्र है यही है दतिया भांडेर मार्क परववनस्पति उद्यान है सेव नधा जल पेपाद सिंधू नदी तो सबसे पहले बात करते हैं बेंड की बारे में बेंड की जनसंग्या है 17,3005 छित फल है बेंड का 4,469 चार जार चार जार चार सो उनसर वर किलूमीटर साक्षर ददर है 75.330 लेंगन पार्थ है 837 फिर मुक फसल है 600 याद रखिए अगर मुझसे कहीं गलती हो जाती है ठी कि मुझसे गलती ना हो सही बताया जा जो भी बताया अगर कहीं गलती हो जाती है तो उसे किर्फिया करके कमेंट बॉक्स में डेटेल की साथ ले लिख दें जिससे अगर गलती हो जाती है तो दूसरे को पता चल जाए ठीक है फिलीच बिंड में बात करें मंदरों की दो जम धारा का रेडू का माता मंदिर दद रोहा रोहा सरकार का हनुमान मंदिर बिंड में यह बिंडी रिसी के नाम पर भिंड नाम पड़ा इसका अटेर किला बिंड में यह बिंड को बागियों का गड कहा जाता है ड़केतों के कारण ठी भिंड को बागियों का गड़ कहा जाता है मद्विदेश का सबसे कम बरसा 55 cm वाला इस्थान है भिंड कम लेंगनपात में पहला इस्थान है 837 मद्विदेश का दूसरा सूखा बंदरगा मालनपूर भिंड में है उद्देवों की बात परनें तो कैडवरी रेनवेक्सी कंप बेंड में आपनों सूचित जाती की जन्संग क्या सबसे कम है बेंड में अब है सिवपूर सिवपूर की जन्संग क्या है 6,87,861 चित फल है यहां का 6,606 साक्षात दर है संताउं दसंबल चार पिती सर लिंगनपात है 901 इस्थापना की बात करें तो 1909 में मुरेना से अब्भ्एकरन संपर में पालपूर कूनोंब्अनर должine की बात करें तो सर् właściwie सिर्वपूर सरवादिक कुपवसित जिलाए इसकी सी माराजिस्थान से लगती है से इतनुपी कर कि चम्मल नदी से सिंचित जिलाए काष्ट नकासी कलाकेंषण यही है ठीक से उपर में ककेटो डेम भी से उपर में बात करते हैं मुरेणा चंबल समाग में मुरेणा मुरेणा की जनसंक्या उननीस लाग पैंसट जार जार नौसो शत्तर शेत्फल है चार जार नौसो नबासी बर किलोमीटर साकचरतर दर है 71,030 लेंगनपात है 840 मद्धपेदेश का सहथ जिलाया है परेटा के स्थलों की बात करें तो सेहोनिया में ककन मठ मंदिर वा सास बहुम अभी लेखें बटेशुर में 6-7 सितापदी के मंदिर हैं बटेशुर को परेटर ने तो विक्सित किया जा रहा है पाडवली वा मितावली इतिहासे के स्थले हैं यहां मतावली इस्थल महाभारत कालीन है वा गुप्त कालीन मंदिर के विया अवसिस प्राप्त हुए हैं गुर्जर सरदार सबलद्वारन निर्मित किला खुपसूरत बांध सबलगड़ में हैं तो एक इतिहासी कालीन 86 कुफाओं की सिंखला पहाड़गड़ में चंबल अभ्यारन का मुख्याल है भी यही है मुरे नामे नूराबाद जहांगीर कालीन नगर कुवारी नदी पदमध्य योगीन वान गौना बेगम कमकवरा मुरे नामे मुख्फसले सरसों यागी गजा खेतू पिसिद्ध है मुरे ना जीरो से च्छे वर्स आयू वर्ग में सबसे कम लिंगन पात है मुरे ना का 829 चंबल नदी के किनारिज चंबल घड़याल पर्योजना यहां डॉल्फिन का संद्रक्षन किया भी किया जा रहा है वीहर समस्य भी मुरे ना में उद्ध्यों की बात करें तो कथ्था बनाने का का रखाना बानमौर के एस सरसों तेल कंपनी यहीं सभी मुरेना जिले में मत्वरा रेफाइनीर पर आधारित पेट्रो केमिकल उद्ध्यो मुरेना में स्थापित किया जा रहा है मुरेना में मत्विदिश का सबसे बड़ा पोस्ट ओपिस है कालीन निर्मार ही तू संभाग ठीए बहुत अच्छे से देख लिया हम लोग ने जिलों को भी और संभागों को अब आंगे बात करेंगे हैं लोग जनांक की ये परीदस के बारे में ठीक है याद रखिए हम लोगोंने जन गड़ना से संबंदीत 2011 की जन गड़ना से संबंदीत भारत के बारे में पूरी हम लोगोंने देख लिया था एक लेक्चर में ठीक वो लेक्चर आपका मिल जाएगा इस्पेशल वीडियो फोर आईएस वीसीएस पिले लिस्ट सूजी में ठीक हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे निदेख सामान कियान के बारे में याद रखिए हम लोग अभी तक तीन चेप्टर खतम कर चुके हैं तीसरा चेप्टर था हमारा समभाग और मद्यपदेश के जितना भी जिले हैं उन सब के बारे में एक मत्पूर जानकारी जोजो थी प्रमुक्तत वो सभी जान लिये थे याद रखिए जितने भी हमारे मद्पदेश सामान ग्यान से सम्मद दी थे चेप्टर खतम होते जा रहे हैं वो मद्पदेश सामान ग्यान के नाम से जो आपकी पिले लिष्ट सोची बनी हुई है उसी में डले हुए है इसमें बात करने वाले हम लोग जनांकी किये परी दिस के बारे में याद रखिए भारत के बारे में हम लोग उनने सेंसर से जनगड़ना देख ली थी और वो लेक्चर आपको मिल जाएगा इस स्पेशल वीडियो फोर आई एस में ठीक है उसी में डला गुआ है वहां जाकर आप लोग देख लें संकूर भारत की जनगड़ना से संबंदिर जो भी बहत उनतत हैं उसमें मिल जाएगी इसमें हम लोग बात करेंगे मद्यपिदेश की परीपेश में मद्यपिदेश में पिथम जनगड़ना की सुरुआ 1881 में मानी जाती है 2011 में हुई जनगड़ना मद्यपिदेश की सतंता के बाद साथ भी जनगड़ना है जनगरना का कार पितेग दस वर्स पस्चात किया जाता है जैसे कि अब 21 में आ जाएगी ठीक है 21 में हो नहीं है तो 21 में आ जाएगी तो उसका याद रखना अभी तक 21 तक यही मत्धून तत्त रहेंगे वर्स 2000 की जनगरना 21 सदी की पिदेश की पहली जनगरना थी जनगरना कार जनसंख्या दिनियों 1948 की अनुसार किया जाता है 11 जुलाई कब 11 जुलाई को प्रिश्व जनसंख्या दिवस मनाय जाता है साक्षालता दर में साध वर्स और उससे अधिक आयू बैक्टे ब्यक्तियों को सामिल किया जाता है 11 मई को मद्धुदेश में जनसंख्या नियंतर दिवस मनाय जाता है 2011 के अंतिम आकड़ों के नुसार मद्धुदेश की कुल जनसंख्या साथ करोड 26 लाग 26 जार 809 है जो देश की कुल जनसंख्या का 630 है जनसंख्या की आधार पर मद्धुदेश देश का चटवा बड़ा राज्य है मद्धुदेश का बहुगोलिक चेतफल 3,8252 किलूमीटर है जो देश के कुल चेतफल का 9.38 है याद रखिए देश की कुल जनसंख्या मद्धुदेश में कितनी रहती है 6.37 के करीब और मद्धुदेश का चेतफल कितना है कुल का तो याद रखना 9.38 है चेतफल की दिरिश्टी से मद्धुदेश राजिस्थान की बाद दूसरे स्थान पर है और जनसंख्या की दिरिश्टी से चटवे स्थान पर याद रखना है आपको कि जब तक 36 गार का बटवारा नहीं होगा था तब तक मद्धुदेश चेतफल की मामले में भारत का पहला नमबर पर था ठीक अब दूसरे पर है तीसरे पर महराष्ट चाथरी नमबर पर है उत्तर पिदिश मद्धुदेश में सरबादिक जनसंख्या इंदौर जिले में 32,676,697 तथा सबसे कम जनसंख्या है हाल्दा में कितनी है 5,70,465 जिले से याद रखना है लेकिन 2011 की जनगरणा के अनुसार है और कब तक 2018 अक्टूबर तक जैसे ही अक्टूबर में आपका निवाडी जिला बनता है टीकंवर से लग करके तो इसकी जनसंख्या हो जाती है चाल लाग के लगवग तो सबसे कम जनसंख्या अब निवाडी में है तो 2021 की जो जनगरणा आकड़े आएंगे उसमें आपका निवाडी सबसे छोटा जिला रहे है तीक जनसंख्या मद्धिदेश का जनसंख्या गनत रहे है 236 पिती बर किलूमीटर कितना 236 बात करते हैं आगे बहुपाल का गनत तुस सरवादिक है 855 ब्यक्ती पिती बर किलूमीटर डिंडोरी की जनसंख्या गनत सबसे कम है कितना 94 ब्यक्ती पिती बर किलूमीटर के जनकर्णा 2011 की जनसंख्या गनत सार्वादिक है कितनी ? 13,7 आपको याद रखना है 2021 की जनकर्णा कर्णब गनत सबसे जनसंख्या गनत सबसे 63 तथा अनुख पुर्जिली की जन्चंख्य विद्धीदर सबसे कम हुई 12.3 पुर्जिश्ट 2011 के अंतिम आपणों के नुषार मद्ध्धिश का लिंगनपाथ है 931 सरवादिक लिंगनपाथ वाला गाठ कितना है 1021 सबसे नियुंतम लिंगनपाथ है बेंड में 837 एक हजार पुरूसों पर 837 महिला है 2011 के अंतिम आपड़ों के इंद्धार मतिदेश की साख्छता दर है 79.30 साख्छता की दिर्ष्टी में फिदेश मतिदेश को भारत में 21 वाय स्थान में लाग है फिदेश में पूरुस साख्छता दर 78.770 महिला साख्छता दर 69.230 पूरुस एवा महला साक्षरता कि सरवाद्धिक दर इंदौर और भोपाल में जबकि सबसे कम पूरुस एवा महला साक्षरता दर अली राजपुर में सरवाद एक नगरीय जनसंक्या वाले पिती ब्यक्ती हजार पिती सितुमीत तुजर है चंवन पिती हजार जी जनम पर और यह 80 होगा च्रीकट कितना होगा 80 एक मिनेट रोगी एक कंफर्म करने इस ट्रीव कि गलत बताने से अच्छा है कि सही बताने थोड़ा टाइम लग जाए कि अगरे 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 था कि अंट गेस्ट आट द्रसम लोग जीरो मिनेटे रोगी हजार वएक्ती एक कितना कि तो किटना है आट द्रसम लोग जीरो मद्पिदेश में पिती ब्यक्ती आय पिछलित भाव पर 59,790 रुपिया है इस ते भावों पर करेंट के याद रखिए हम लोगों ने पूरा करेंट अपेस 2019 का देख लिया था मद्पिदेश से संबने मद्पिदेश करेंट अपेस के नाम से जो प्ले लिश्ट बनी हुए है सुची उसी में डले हुए है ठीक होहां जाकर सब देख सकते हैं क्या क्या दोजार नीस अठार करना दो हजार ग्यारे के नुसा कुल कारिसील तेन करोड 15,74,133 मोख कारिसील दो करोड 27,211 कास्तकार 82,14,900 तेहरान में खेती हाल खेती हर मजदू 66,30,821 गैर कारिकारी कारिसील जन संक्या 4,10,52,676,2011 की जन गरना किर्म साब मद्विदिस की जन संक्या निमन पिकार है ब्यक्ती हैं कुल जन संक्या 7,26,26,809 जनुमें पुरूस हैं 3,46,12,306 यानि की 59,309 महला हैं 3,50,14,503 यानि की 18,20,21 अब बात कर लेते हैं 2011, 2001 बाद 2011 की जन गरन किये तुलन तो ये बर्स है और 2011 का है ये 2011 का है एक का है ठीक्त बर्स 2011 और 2001 तो जन संक्या की बात करते हैं सबसे कहलें तो 2011 में 7,26,26,809 तो 2011 में थी 6,3,48,023 जन संक्या बिद्धी दर की बात करें तो 2011 में हुई 20,3,37 रही है 2001 में रही 10 की ये जन संक्या बिद्धी 24,26,26 बिद्धी लिंगन पात की बात करें तो 2011 की जन गरना के नुसार है 931 2001 की जन गरना के नुसार था 920 लिंगन पात नगरिये में 918 है 2011 की जन गरना के नुसार 2001 की जन गरना के नुसार 898 था लिंगन पात ग्रामीर चेत में 936 है 111 की जन गरना के नुसार 2001 की जन गरना के नुसार 1927 था स्वरी 927 लिंगन पात अभी 2011 की जन गरना के नुसार 988 है और 2001 की जन गरना के नुसार 932 था साख्छता की बात करनत अभी 2011 में जो जण गड़ना हुई थी इसके अनुसार 79.3 deeper सते और 2001 की जण गड़ना की नुसार 63.7 deeper सते साख्छता भर्सों में 78.7 deeper से सamer 11 की जण गड़ना की नुसाः 2001 की जण गड़ना की नुसार 76.1 deeper adjac महिला साख चरता 2011 की जनगरणा के नुसार 69.230 2001 की जनगरणा के नुसार 50.330 जन संख्या 0 से 6 बस तो यह 1 करोड 8,09395 2011 की जनगरणा के नुसार 2001 की जनगरणा के नुसार एक करोड 7,082,214 घनत्वें 236 2011 की जनगरणा के नुसार था 196,111 की जनगरणा के नुसार था अब बात कर लेते हैं हम लोग मद्ध पिदेश मद्ध पिदेश के सरवादिक जन संख्या वाली जिली याद रखें अगर आप PCS की तैयारी कर रहें तो आपको ट्रिक्स कभी भी नहीं रटना चाहिए ट्रेटेल से उनके बारे में जानकरी याद होना चाहिए क्योंकि आप वन डे एक्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं ठीज? और अगर जो वन डे एक्जाम की तैयारी कर रहा है वो ट्रेक्स से याद रख सकता है मैं बताँगा आपको डेटेल सिटी इंदोर इंदोर कीए 32,666,697 पहले नम्मर पर जबलपूर दूसरे पर 24,63,289 सागर है 23,78,458 गोपाल है 23,71,61 रीवा है 23,65,106 पहले पर इंदोर है दूसरे पर जबलपूर, दीसरे पर सागर, चोतरे पर बोपाल, पाचवी नम्मर पर जीवाग बात करते हैं नियुन्तम जनसंख्या वाले जिनों के बारे में तो हर्दा 5,70,465 याद रखे लेकिन हर्दा अक्टूबर 2018 के पहले था निवाड़ी जब से नया जिला बना है तो निवाड़ी की जनसंख्या चाल लाग के लगवग है सबसे कम जनसंख्या निवाड़ी की है उमरिया 6,44,759 सेवफोर 6,87,861 डिलोरी 7,4,524 अली राच्पूर 7,28,999 बात करते हैं चेत्फल के प्यदेश के सरवादिक चेत्फल बाले जली तो इसमें चेत्वाड़ा 11,815 सेवफोरी 10,278 बाट क्लूमीटर सागर 10,252 बाट क्लूमीटर बैतूल 10,343 बाट क्लूमीटर बालागाट 9,200 उन्दीश तो पहले पर चेत्वाड़ा दूसरे पर सेवफोरी तीसरे पर सागर 4,2 तूल 5 मीट नम्बर पर बालागाट नियुम्तम शेत्फल वाले जलों की बात करें तो इसमें ततिया भोपाल अली राजपुर हर्दा ततिया के उत्तना है दो दो हजार छहसो एकानवे बर किलोमीटर भोपाल का है 272 बर किलोमीटर अली राजपुर का है 382 बर किलोमीटर हर्दा का है 334 बर किलोमीटर गोरहनपुर का है 3227 बर किलोमीटर लेकिन यहां भी याद रखें जब से आपका ऑक्टूबर से ऑक्टूबर 2018 में निवारी जिला बना हुआ है तो अब जन संक्या और छेत्फल की दिरिष्टी से सबसे चोटा जिला है ठीक है 2021 की जन गड़ना के अंतिमा के आंगे उसमें कंपरॉन हो जाएगा ठीक है आपको वही याद रखना होगा अभी भी अगर पूचता है 2018 की बाद तो निवारी यह है लिंगनपाद की बात करें तो 2011 की जन गड़ना के मताबे पिदेश में 30,000 फूरसों पर महलाओं की संख्या 931 है राजमे सरबादी की लिंगनपाद बाला जिला बाला गाट है यहाँ 30,000 फूरसों पर 1021 महला है जबकि फिदेश का भिंड जिला 9999 लिंगनपाद बाला जिला है जिसमें 30,000 फूरसों पर 281.27 महला है पिदेश 6 बरस तक की बच्चों में लिंगनपाद 9180 है ग्रामीड लिंगन पाथ 936 है सर्मादी ग्रामीड लिंगन पाथ बाला बालागाट में नियुम्तम बिंड में सहरी लिंगन पाथ 908 है सर्बादीक सहरी लिंगन पाथ बालागाट में नियुम्तम बिंड में ठीक रबात कर लिते हैं लोग सरवादिक लिंगन पाद बाले जिले बालागाट 1021 फ्रेयाली राजपुर 1011 मंदला 1008 डेलोरी 1002 जाबुगा 990 ठीज तरवाद कर लेते हैं हम लोग नियूंड तम लिंगन पाद बाले जिले तो बेंड 837, मुरेना 840 ग्वालियर 864 दतिया 873 सिवपुरी 877 सरवादिक लिंगन पाद 0-6 वर्ज आयूव में तो अली राजपुर में 988 डेलोरी में 970 वालागाट में 970 डेलोरी और मंदला में 970 नियूंड तम की बात करें 0-6 आयूव में तो मुरेना में सबसे कम 839 839 वालियर में 840 भिंड में 843 जनसंख्या ग्वनत की बारे में बात करें जनसंख्या ग्वनत में 2001 की जन गड़ना की नुसार मद्र पिदेश का जनसंख्या ग्वनत 196 था जो 2011 में बढ़कर 236 हो गया पिदेश का सरवादिक जनसंख्या ग्वनत वाला जिला है मोपाल 855 व्यक्ति-पिति वर किलो मीटर और जबकि सबसे कम जन ग्वनत वाला जिला है डिडोरी 94 व्यक्ति-पिति-वर किलो मीटर में रहते हैं सरवादिक जनसंख्या ग्वनत वाले जिलों की बात करें तो मोपाल 855 व्यक्ति-पिति-वर किलो मीटर में रहते हैं रेंदॉर 849 30-32 किलोमीटर तरजवलपोर reminds isika casual average और तरफestar सब Черेचाली प्राम प्रफर सब आज़ संद। govern मार्र टिन सब पया प्र擊र को नहें सब सो जन घंत की बात करें तो तिन्डोरी पहले नंबर पर कね च में सब सिक्ख में सेउचार इकस चार मेख्फी किती हो साक्षर्था की बात करें साक्षर्था में मद्धिदेश का साक्षर्था जहां 2001 में 33.730 वहीं 2011 की जंगर्णा में यह बढ़कर 29.3232 पोसों में साक्षर्था है 78.33 महिलाव में 69.26 पिदेश का जवलपूर जिला सारबादिक साक्षर्था है यहां 81.31 जबकि अली राजपूर सबसे कम जंग साक्षर्था वाला जिला है तो सबसे सरवादिक साक्षर्था वाले जिलों की बात करें तो इनमें सामेल है जवलपूर 31.31 रेंदोर 80.39 बोबाल 80.34 बाल अगाट 70.31 दोगवालियर साक्रादितिक, 9. lean साक्षर्था वाले जिलों की बात करें तो इनमेल है है तो अली राजपूर 36.31 याद्र रखें इनमेल है पूरे भारत में सबसे कम साक्षर्था वालेmare जिला जिला है जागुगा 45.03, बढ़वानी 49.03, सिर्फोर 57.04, तो धार 69.03, सरवाद एक ग्रामीड साक्षर्टा की इस बाप करें तो इसमें बालागाट 75.05, बेंड है 24.03, नरसेंकोर है 73.03, नियुनतम ग्रामीड साक्षर्टा वाले जलों की बात करें तो अली राजपुर 32.03, जागुगा 49.03, बढ़वानी 43.03, सरवादिक सहरी साक्षर्टा वाले जलों की बात करें तो इसमें है सिवनी 88.09, मंडला हर्दा 87.02, जवलपुर 87.03, नियुनतम साक्षर्टा वाले जलों की बात करें सहरी की तो इसमें सामिल है स्योपुर 22.09, टीकमगण 14.07, स्रिंग रॉली 75.05, सरवादिक पोरोस साक्षर्टा वाले जलों की बात करें तो इनमें है आपका अली राजपुर 85.01, और नियुनतम पोरोस साक्षर्टा वाले जलों की बात करें तो इनमें है आपका अली राजपुर 42.09, जाबुगा 52.09, बढ़वानी 55.07, सरवादिक महला साक्षर्टा वाले जलों की बात करें तो बोपाल में 74.09, जाबलपुर में 74.04, इंदोर में 74.09, तो याद रखना है, सरवादिक पुरोस साक्षर्टा वाले जले हैं इंदोर जाबलपुर, और सबसे जाना महला साक्षर्टा है बोपाल में, और नियुनतम साक्षर्टा वाले, महला साक्षर्टा वाले जले हैं अले इराजपुर, 30.03, जाबुगा, 33.08, बढ़वानी, 31.04, अब बात करते हैं लोग जन संक्या विद्धी धर के बारे में, मत्पिदेश सरकार द्वारा जन संक्या नियंतिन की कौसिस का, फईडाम 2011 की जन गड़ना में, जन संक्या विद्धी धर में आई, कमी की रूम में दिखाई दे रहा है, 2001 की जन्गरणा के मुकाबले 2011 में पिदेश की जन्संख्या विद्धिदर में लगवच 4.30 की कमी आई है 2001 में यह 24.3 पिदिशक थी जो 2011 में 20.3 पिदिशक रह गई अर्थाद बीती एक दसक में जन्संख्या विद्धिदर में 3.96 की कमी आई है सरबादिक चन्संख्या वाले जिलों की बात करें तो इनमें सामल है इन दोर विद्धिदर वाले जिलों की बात करें तो इन दोर 32.8 पिदिशक विद्धिदर रही जाबुगा 30.78 बिद्धिदर रही है बोबाल की 28.62 बिद्धिदर और सिंगरोली की 28.05 वडवानी की 27 दिसंद्यवल का 7 निउटम जनसंख्या भिद्धीदर वाले जिलों की बात करें तो इन में अन्युक पहरो, 12 सम्द नो पिद्धीदर रहे है, वेतूल में 12.9, 6, 12 में 13.1, 6, 37, 10 में 13.2, tracks. रही है बाला गाट में तीदर दिसम्लाओं छह विद्धीदर रही है ठीड़ है कि फिर बात करते हैं हम लोग सहरी सहरी वा गरामीड जनसंख्या बार के बारे में सहरी वा गरामीड जनसंख्या जनसंख्या की ताजा अंतिमाक्णों के नुसार पिदेश की जनसंख्या 7.25 करोड में से 5.25,57,404 लोग गरामीड जेत्र से हैं जबकि 2.79,405 लोग सहरी जेत्र में निवास करते हैं कि दोहजार ग्यारे के अंतिमाक्णों के नुसार पिदेश की 32.37,305 जनसंख्या गाउं में निवास करती है तो 27.63,305 जनसंख्या गरामों में सहरों में निवास करती है गाउं में कितरी 32.37, कुल गरामों की संख्या है 5.930, पिदेश में सरवादिक नगरी करनी पितिसत वाली जनों की बात करने तो भूपाल 80.9,305 इंदोर 14.1,305 ग्वाली और 62.7,305 निवास की बात करने तो दिन्डोरी 4.6, घरी राजपुर 7.4 और सीधी 8.3,305 सरवादिक गरामीट जन संख्या वाली पितिसत वाली जिलों की बात करने तो दिन्डोरी 94.5,344 अली राजपुर 52.2,305 और सीधी 91.7 निवास की नगरामीट जन संख्या वाली जिलों की बात करें तो इसमें भूपाले 19.1,303 और 25.9,305 अगवाली और 37.9,305 अब सबसे जरूरी आंकड़े हैं क्योंकि MP में बहुत कुष्चन इसी से पूंचे जाती है स्टी एसी से अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती 2011 की जन गड़ना के अंते माक्रों के अनुसार मद्वदेश की अनुसूचित जाती एक करोड तेरह लाग फ्याली सजार तीन सबीस हैं जिसमें 69 लाग आठ जार 638 पूरस हैं और जिसमें जिसमें 45,33,682 महिला हैं पिदेश में अनुसूचित जाती की संक्या पिदेश की कुल जन संक्या का 15.630 पिदेश की अनुसूचित जन जाती की जन संक्या एक करोड त्रेफन लाग 16,784 हैं जिसमें से पूरस हैं 70,19,404 और महिला हैं पिदेश की अनुसूचित जन जाती की जन संक्या हैं खुल 21.1,30 मद्विदेश की जन संक्या गी ठीए 21.1,30 सरवादिक अनुसूचित जाती बाले जलों की बात करें तो इन दौर कितना हैं पांच लाग 45,239 और जन दूसरे पाह हैं पांच लाग 23,890 सागर पांच लाग 1630 नियुम्तम अनुसूचित जाती की बात करें तो जहाब हुआ सत्रह हजार चार्सो सत्ताइस अली राजपूर 26,870 नियुम्तम अनुसूचित जाती जन संक्या पिती सत के मामली में ठीक अभी जन संक्या के मामली में देखा अब पिती सत तो पिती सत में उच्चन है 26.4 दतिया 25.5 तीकमगड 25.4 नियुम्तम अनुसूचित जाती जन संक्या पिती सत के मामली में तो जहाब हुआ में 1.7 अली राजपूर 3.7 पिती सत मंडला 4.6 पिती सत सरवादिक अनुसूचित जन जाती वाले जलों की बात करें 9,62,145 जहाबुगा में है 8,91,888 नियुम्तम अनुसूचित जन जाती वाले जलों की बात करें तो भिन्द 6,31 दतिया 15,61 और मुरेना में 17,030 सरवादिक अनुसूचित जन जाती जन संक्यात पिती सत बाले जलों की अली राजपूर में 89 पिती सत जहाबुगा में 87 पिती सत वाले जलों की बात करें तो भिन्द में 0,64 पिती सत मूरेना में 0,39 दतिया में 1,9 पिती सत अब बात करें देश में मद विदेश का इस्थान जन संक्या में मद विदेश का इस्थान चट्वी नंबर परें देश में जनसंख्या विद्धी दर में मद्विदेश का इस्थान नौभी स्थान पर है जनसंख्या घनत में मद्विदेश का इस्थान सत्रवा है लिंगनपात में मद्विदेश का इस्थान अठारवा है साप्चरता में मद्विदेश का इस्थान 21 वा है शिसु लिंगन पात में मद्धिदेश कहिस्तान 19 वा है अनुसूचित जाती जनसंख्या में मद्धिदेश कहिस्तान 17 वा है अनुसूचित जनजाती जनसंख्या में मद्धिदेश कहिस्तान 17 वा है और अनुसूचित जनजाती जनसंख्या में मद्धिदेश कहिस्तान 17 वा है लेकिन पितीस सत के मामली में ग्यारभी स्थान पर नगरी ये जन संक्या में मद्विदेश का इस्थान आठवा है, ग्रामिट जन संक्या में मद्विदेश का इस्थान चटवा है, छेतफल में मद्विदेश का इस्थान दूसरा है, विविन धर्मों की बात करें, समुधाय मुसलिम च्छे लो संतावनसे चीन में सोय जर्टा आरहें ब हुएि सम्हान संख्यागा समय ढूल आख्ये ब उगिया एंधु चली है आरहें यंखलता यूरी समय सक्टीव... के चोहतर देसम्र चार पितीसत ईसाइ़ी जीरो देसम्रा उन चुब कि Самरे चंज जनम इंदू को मद्ध पिदेश में सबसे घंज कम building लेकिन सबसे जानदा जनशब तो चलिए थी हमारे मद्धिदेश के परिफिक्ट में जन संक्याति संबंधित आंक्रे अब बात करेंगे अगले पांच वा होगा वहोगोलिक परिदेश क्या होगा वहोगोलिक परिदेश के बारे में नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मद्धिदेश सामान ग्यान के बारे में अभी तक हम लोग चार चेप्टर कतम कर चुके हैं जिसमें भी नहीं देखे हैं वो चेप्टर टॉपिक देख लें जाकर मद्धिदेश सामान ग्यान के नाम से जो प्लेलिस्ट सोची व Een यह उसी में ड spilled हुएं इसे बात करते हैं हम लोग भोगोलिक फरीदेश के बारे मं अधितिंयाज मद्ध पिदेश भारत के मद्ध में होने के कारण इसे भारत का हेदय इस्थल कहा जाता है मद्ध पिदेश भारत के मद्ध में होने के कारण इसे भारत का हेदय इस्थल कहा जाता है मद्ध पिदेश के चेत्फल की बात करें तो कितना है 308252 km जो भारत के कुल छेतफल का 9.38 पितीस अथ यह राजिस्थान के पश्चा देश का दूसरा सबसे अधिक छेतफल बाला पिदेश है याद रखिए जब तक 36 गड़ अलग नहीं हुगा था मत्पिदेश से तब तक मत्पिदेश पहली नमबर पर था जैसे यह 2000-2000 में 36 गड़ को अलग कर दिया गए मत्पिदेश से नया राज बना दिया गया तब से राजिस्थान पहली पर मत्पिदेश दूसरे पर महराख्च तीसरे पर उत्तर पिदेश चोथरे नमबर पर पंडित नहरू ने मद्द पिदेश को हेदय पिदेश की संग्या दी करक रेखा 23.5 डिगरी उत्त्री एक्छाज राज के मद्द से गुजरती है वह चौदै जिलों से गुजरती है मद्द पिदेश के कौन को ने करक रेखा पर अवस्तित है रतलाम उज्जेन आगर राजगर सेहोर भोपाल विदीसा सागर दमोह कटनी जवलपूर उमरिया सहडोर अनुपूर कौन कौन से हैं एक बार और देख लिए रतलाम उज्जेन आगर राजगर सेहोर भोपाल विजीसा सागर दमोह कठनी जवलपूर उमरिया सहडोर अनिपूर इसकी बात करें अक्छांसी ये विस्तार की मत्वदेश के अक्छांसी ये विस्तार की बात करें तो इसका विस्तार है 21 डिग्री 6 मिंट से 26 डिग्री तीस उत्री अक्छांस और 54 डिग्री 69 से 82 डिग्री 48 पूर विदेश आंदर चोड़ाई की बात करें तो पूर्व से पश्चिम पूर्व से पश्चिम 870 किलोमीटर है और लंबाई की बात करें उत्तर से दश्चिन तक 605 किलोमीटर है अब बात कर लेते हैं सीमा वुत्ति प्यदेशों प्यदेश तो जैसा कि आपको पता होगा मद्विदेश की सीमा पांच राज्यों से को छूती है उत्तर में उत्तर प्यदेश दस्चिन में महराष्ट पूर्व में चत्तिसगर्ट पश्चिम में राजिस् सीमा सबसे अधिक उत्तर प्यदेश से लगती है उस सबसे गम गुजरास से बड़ोध राजिल्या से मद्विदेश की दच्छडी सीमा तापती नदी और उत्तरी सीमा चंबल नदी मद्विदेश की दच्छडी सीमा तापती नदी बनाती है और उत्तरी सीमा चंबल नदी बात कर लेते हैं पड़ोसी राज्यों से लगे मद्धपदेश के जिले देखते हैं उत्तरपदेश से तेरा जिले लगे हुए कौन कौन सा मुरेना भिंड दतिया सिवपोरी असोकनगर सागर टीकमगर चतरपूर पन्ना सत्ना रिवा सेधी सेगर ओलिए ठीक है राजस्थान से बात करें जो अभी नया जिला टीकमगड बना है अभी उत्तरपिदिक से ही उस्री नया जिला जुननेबाडी बना है टीकमगड से अलग करके गुना शेव पूरी कि राजिस्थांस की बात करें तो दस्ट जले हैं कौन-कौन से जाबुआ रतलाम मंदसौर नीमच आगर राजगर गुना सेवपुरी सेवपुर मुरेना महराष्ट की बात करें तो नौ जले लगते हैं अलीराजपुर बढ़वानी खर्पगौन खंडवा वोरानपुर बैत दोई छिदवाड़ा सेवणी बालागार गुजरात की बात करें तो दो जले लगते हैं जाबुआ और अलीराजपुर 36 गड़ की बात करें तो छे जले लगते हैं सीधी सिंग रॉली सेहडोल अनूपुर्ट डिनोरी बालागार मद्य प्रदेश से लगने वाले रज्जों के जलों की बात करें तो उत्तर प्रदेश के ग्यारे जले लगते हैं कौन कौन सा आगरा इटावा औरे जहांसी ललिदपुर हमीरपुर वांदा इलावाद मेजापुर महोबा सौनमद चित्थपूर 36 गड़ के छे जले सूरज कौरिया मुंगेली विलासपूर कभीरदाम राजनन्द गाउं राजिस्तान के दर जले वासवाड़ा प्रताबगड जालावाड बारा सवाई मादावसपूर धौलपूर कोटा चित्तोरगड भीलतबाड़ा करवली गुजरात के दोजले गुजरात के दोजले लगते हैं चोटा उदैपूर और दहोद महाराज की बात करें तो नो जले लगते हैं कौन कोल से महाराज के नन भुल भूसाबल और अमराबती नागपूर भंडारा वोल्डाना जलगाउं नंदूर बार और गोदिया ठीव आँगे बात करते हैं इस मैदान का आंसिक भाग मद्धपदेश की सीमा में आता है भू बिज्ञानिक दिरिष्टी से मद्धपदेश सरवाधिक प्राचीन गौडवाना लेंड का भू भावे फीजियो गिरापी मैप अप इंडिया में मद्धपदेश को नेमलिकित भौगोलिक फिच्छित्रो का पठार, बुंदिलकर्ण का पठार, मालबा का पठार, रीवा पन्ना का पठार, नर्वदा सौन गाटी, फिर सत्थ पुड़ा मेकाल सरी, फिर पूर्वी पठार या बगेलकर्ण पठार, तो हम लोग सबसे पहले बात करेंगे मद्ध उच्छ प्रदेश की बारे में, न का पठार, यमना नदीत वारा बनाई जाती है, बिंद्यांचल भांडे तथा कैमूर की सेडिया इसी पिदेश का भाग है, इस पिदेश से निकलने वाली पिरमुख नदियां है, चंबल, वैतवा, कैन, उस्तर की और संपून मद्ध पिदेश पर इसे बहते हुए यमना मे मिल जाती है, इसी कारण मद्ध उच पिदेश को गंगा की बेसिन का हिस्सा ही माना जाता है, फिर मद्ध भारत का पठार, यह पठार वस्चन से राजिस्थान की उच्च भूमी दच्छन में मालबा का पठार, उत्तर में यमना का मैदान, तथा पूर में बुंदेल खंड की पठारी भूमी सिर गिरा हुआ है, इसका बेशतार भिंड मोरेना, सिवपुर, शिवपुरी, गौालियर, गुना, नीमच, मंदसोर, आदी जिलों है, चलोड निच्छिप से बनी चंबल गाटी सी कांग है, चंबल काया पिदेश 75 सेंटीमीटर से कम बर्सा के कारण, पुरी अबंध बानमः में कथा का अखाना, बानमः में सिमेंट अबंध चमडा उद्दो भी है, नीमच मेंलकै या дан्ट ट्रीपए है, ठीक, फिर बात करें यहां कि प्रमुक नदीयों के मो तर, पिर्मुख नदियों में सामिलें चंबल, सिंध, पार्वती, कुमारी और कुणू, प्रमक दर्सली एस्तलें, गॉालिय दुरोग, गुंजरी महिल, हेडोला, मौती महिल, सासभवु का मंदिर, सरोद गर, देली का मंदिर, तांसे निवे मुहम्मद गोस का मकबा, सिवपुर पुरी में मादा और राष्टी होते हैं, बीहड समस्या से विवभावित, जिलों की बात करें, सिवपुर, भिंद, मुरेन, जलाकरांत यवं मिर्दा परदन, गर्मक समस्या है, बुंदेलखंड का पठार, मद्व पिदेश के मद्द, उत्री भाग में विस्तित इस पठा भिंद जिले की लहार तहसी समल ले थे हैं, बुंदेलखंड पठार में, उत्तर पिदेश के पांच जिले, जालों जहांसी, ललेतपूर, मीरपूर, बादा का विस्तार भी इसमें है, याद रखिए, निवाडी जो जिला बनाया है, तीकमड़ में, वो भी इसमें है, बाबा पहाडी, ग्यारे सो बहतर मीटर, इस पठार की सबसे उची चोटी है, उद्देव उधंदों की बात करें, तो चंदेरी की जरीप, उद्देव, छतरबुर, दतिया, टीकमगड में, सेमेंट एवं बिडी उत्ते हो गए, फिर मुख नदियों की बात करें, बैतवा खूनी दरबाजा, नौखंडा महल, पिर मुखें, कैन नदिव गंगेउ, जला से छतरबु में, परंतु यह उत्तर पिदेश की स्वामित में है, ठीव, फिर आता है मारा, रीवा पन्ना का बठाल, बिंधेन, कगार पिदेश, मद्ध उत्तर में, अवस्थित बिंधेन, यहां के उद्ध्यव धंदों की बात करें, तो सिमेंट, कथा एवं लाक उत्देव हैं, खनिच की बात करें, खनिच है रीवा में बॉकसाइड, सतना में चूने का पत्थर, हीरा, पन्ना में हीरा, सतना के मजगाउं में रामरज, एवं अन्य खनिचों के सिलिका बालू आ इस पठार में चचाई, क्योटी, बहुटी, तथा पुरुवा, फिर्मो के जल्पेपाद भी हैं, फिर्मो को दर्सने ये सतलों की बात करें, तो सतना में भारूत, इस्तो, मेहर में प्राचीन साधा मंदे, अलावदीन संगीत अकाद्मी, चितकूट, दीवा का किला, मरकंटक इस पठार की सबसे उंची चोटी है, आंगे बात करेंगे हम लोग, मालवा का पठार, मद्द उच्च पिदेश की पश्चिमी बाग, मालवा का पठार कहलाता है, करक रीखा लगभग इसके मद्द से गुजरती है, मालवा की पठार से करक रीखा गुजरती है, ठीकूट, इस पठार में मद्द पिदेश की अठारे जिलों तब पूरू आंसिक बाग समली थे, इस पठार में कोच्चेन, इंदो, राजिगर, मंदुसों, धार, गुना, भुपाल रतलाम जाबुगा, देवास सागर, साजापूर, सिहोर, असुपनगर, विदीशा रायसें, अली, राजपूर तथा आगर मालवा, यह अचित दक्कन टेप से निर्में थे, चीनी यात्री भायान ने मालवा की जलवाई को विस्त की सर्वसिष्ट जलवाई कहा, देव धंदों की बात करें, तो यहां नागदा का किंत मिरिशा, इंदोर रतलाम देवार, और जेन एवं भुपाल में सूती कपड़ाव देव, भुपाल में वेल पीथमपूर का आटो, मोबाईल देवास नोट चापने का कार खाना, वीना के आगासोत में तेल सुधन कार काना आदी, वो दोविक चित की बात करें, तो पीथमपूर, मेगनगर, मंडदी, फीलुकेडी, गंजवासवदा, मक्सी नागदा, नदियों भी बात करें, तो चंबल, कालीसंद, सोनार, माही, छिपरा, पारवती, वैतवा, निवाज, तिंदोनी, बार्ना, बार्ना, छो प्रानदी के कनारे है, उज्जन, भोपाल की ताजूल मस्जिद, मानो संग्राल है, इंदोर का राल, राला मंड़ा लब्यार है, धार में बाग की गुखा है, मांडू का किला, मालबा पठार का पिरमुख चोटी है, जाना पाव, एगम धजारी चोटी, इंदोर मद्पिदेश की मिनी मुंबई कहा जाता है, सिहोर अनाज मंडी के लिए प्रिशित है, उज्जन में सिंगस्त मेला लगता है, कुम का मेला, फिर है नर्वदा सौन, कौन सा है, नर्वदा सौन, गाटी, यह मद्पिदेश की मद्ध अधिक्तम नीचा भाग है, इस सिहोर, देवास, वडवानी, अलीराजप, उद्देव दंदों की बात करनें, तो सिमेंट, काज, संगमार मर, चीनी, मिट्टी, उद्देव, खनीच की बात करनें, चूना पत्थर, मैगनी, संगमार मर, कोड़ला, नर्वदा सौन, जोहला, तवा, कुंदी, दूदी, वार चौरासी योगनी, तथा फिसनहारी मंदिर भी यही है, जवलपूर के निकत मदन महल, गौन्डों की राध्धानी थी, महेसर महरानी, अहलियावाई की राध्धानी राय, नर्वदा घाटी सत्वोडा, तथा विंद्यान चल्व की मतिस्तित है, फिर बात करते हैं पूर्व में अमरकंटक तक इस सैनी की तीन और विवाजन है, एक राध्धी प्ला सैनी, दूसरी मद्य सैनी का इससार, जिसमें ग्वाली, गड़, सैनी, महादेव सैनी, तथा तीसरा वाग महकाल सैनी है, जो इसके बिलकुल पूर्व में इस्तित अर्ध चंदाकार भाग अमरकंटक मेकाल सैनी का पठार है, जहांसे एक और नर्वदा, दूसरी और सोन, तता तीसरी और योहिला का उद्गम है नदियों का, सत्थपुडा सैनी, नर्वदा, एवं गोदावरी की भी चल विवाजक है, सत्थपुडा, मेकाल सैनी की अंतकत होसंगाबाद, बैतूर वालागाट चिदवाडा, सीवनी मंडला, बुरहानपुर खरगोन, खंडवा खरगोन, बढ़वानी आती है, यहां के खनेज, खन्यों की बात करें, तो मैगनीच, वालागाट के बाखेली में, ताबा मलाचखन लिखदान, एवी वालागाट में, चिदवाडी में, मैंच गाटी से संगमर्ब, बैतूल, चिदवाड़ा, सीवनी चिदवाड़ा हैं, ठीक, फिर बात करते हैं, यहां की नदियां सत पुड़ा के रहन जीगे, तो इन में सामिल है, नर्वदा, तापती वैनगंगा, ताबा सक्कर वर्धा, गार, दरसने यह स्तले हैं, पचमडी, अ परसीवका का किला, वादसाही किला अबीवी की मश्जित गुरहानपुर में, फिर बात करते हैं, वे पूर्वी पठार या बगेलिवन्द का पठार, यह पठार मद्ध राज्जी, के उत्तर पूर में इस्ती थे, इसके उत्तर में उत्तर फिदेश, पूर में बिहार, दस जिलों की बात करने हैं तो सेडोल सीधी यनुको सिंग रॉली उमरिया कटनी की मुडव मुडवारा तहसील आती है बगेल खंड में उद्धोग एक छेत्की तो अमलाई पेपर में सेडोल में लाखकार काना उमरिया में सिंग रॉली उर्जा की रातनी और सीधी खनिच की बात करने हैं तो चूना पत्तर थायर के लिए कोईला को बॉकसाइड नदिया है यहां की प्रमौ सौन टॉंस रेहंद नयनुका कनहर हस्दियो गौपद और बनास दरसनी इसकल हैं अमार कंटक बांधोगर राश्की उत्यान यहां कपिल धारा और दुग धारा प्रमौ कुझल पर पात हैं ठीक मद्यपदेश के सेल समूवों की बात परें यह सेल समूव हैं यह छेत्थ हैं यह ग्रेनाइड आ मालवा बुंदिलखंड बिंद खंड कगार तो यहां से उपर मुखनेज हैं ग्रेनाइड नीज सिल डाइड फ्रत धारवाड सेल समूव जीवा समूव का भाव इसमें इसका छेत्थ हैं दच्छडी मद्ध फिर्देश बुंदिलखंड बिंद की मद्ध पिजाबर सेनी ठ पुर्राना सेल समूव पन्ना गौलियर विजाबर सिंकला पन्नापठास सिलिकर ब्यद करत्त醒 संहब बिंद सेल ऍवान से चंबल तक सोंगाठी भांडे सेंडे केमूर सेंडी रिवा सेंडी dudست सेंडिय सेंडिस हैंड की बात करने तो दच्चेन पूर्मत मद्ध और महादी कुर्दूहन से दख्खन पठार का स्वरूप बदलाए गोडवाना सेल समूर इस सत्थोडा बगेलगन पैच गाटी देनवा बागरा कोईला चेते जथा पचमडी महादियो सेणी आई है दख्खन टेप मालवा पठार सिंगार सेड़ी जाना पाव बाग लमीटा निच्छे पुड़ों से निर्मे थे बात करते हैं हम लोग मद्ध पिदेश की प्रमोख पर्वस्य है प्रमोख पर्वस्य तो बिंध्यान चल कुंसा बिंध्यान चल बिंध्यान चल कगारी चेत राज्य में अवस्ते थे यह पूर्व से भांडेर कैमोख से पष्चे में मुरेना आदीतर मद्ध पिदेश की उत्री शीमा नेधारी करता है अमरकंठक याद रखना बिंध्यान चल पिदेश की अमरकंठक सबसे उंची चोटी यह आंगी फिर राजपीपला परवसेनी यह पश्चमी भाग से फ्यारम होकर पूर्वी में बुर्वानपूर दर्वी तक जाती है राज पीपला पहाड़ी, अक्रानी पहाड़ियां, बढ़वानी पहाड़ियां, वीजागर तथा असीरगर पहाड़ियां इसी भाग में है राज पीपला परवसेनि, फिर है सत्पुड़ा परवसेनि, भूरहानपुर दर्रे के पूर में सत्पुड़ा सेनि, सत्पुड़ा अधिक्तम उचाई वाली चोटी है धूबगड जो कहा इसते थे महादेव पर्वसेणी में इसते थे त्रिद नहला मैकाल पर्वसेणी सेणी की पूर्वी भाग मैकाल का पठार कहलाता है इसकी पूर्वी जीमा अर्द चंदाकार है तो ये था हमारा भोग विलिख परिदिस मद्धिदेश का आंगे बात करेंगे चटवे चैप्टर में जल्द संसादन ट्रीकर नवस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे मद्धिदेश सामान नियान के बारे में तो उसमें हम लोग बात कर चुकी थे मद्धिदेश का भोग विलिख फरिदिस देख चुके थे यादर किये मद्धिदेश से संबंदी जितने भी आपकी लेक्चर बनते जा रहे वो सभी मद्धिदेश सामान ग्यान की नाम से जो आपकी फिले लिष्ट सूची बनी हुए उसी में डले हुए इसमें बात करते हैं जलसन साधनों की बारे की बारे में टीक है सबसे फेले बात करते हैं नर्वदा नदी नर्वदा नदी देश की पांचवी बड़ी नदी है याद रखिए देश की पांचवी नदी बड़ी नदी है नर्वदा इसका उद्गम अमरकंटक अनुपुर से होता है याद रखिए Jenanda नदी का उद्गम कहां से होता है अमरकंटक अनुपुर से कि इसका समापन की बात करें कटम होती है खंबाद की खाड़ी में जाकर अब स्टैसिती याद रखिए ऊचा जाता है कई बाकर नर्वदा नदी होता है का स underest कहां से होता है तो आपको बता देना है अमर्कन तक अनुपुर। और इस पूचेगा कि समापन कहा होता है तो खंबात की खाड़ी है ठीक है अरब साल इसकी लंबाई पूचे तो बता देना 1312 किलोमीटर है और अगर मद्ध्धिदेश में इसकी 226 कि पूचे तो बता देना 1070 मीटर किलोमीटर ठीक है टोटल इसकी लंबाई कितनी है 1312 किलो मीटर और मद्दपिदेश में इसका बाहुचित है 1077 किलो मीटर नर्वदा नदी एस्चुरी का निर्माड करती है यहाँ ए पॉइंट याद रखना है कई बार पूछ लेता है कि नर्वदा नदी डेल्टा बनाती है तो आपको बता देना है नहीं बनाती है यह एस्चुरी बनाती है ठीक टॉल्मी ने नर्वदा को नामा दोस कहा नामा दोस किसी ने कहा था नर्वदा को टॉल्मी ने नर्वदा अन्य नाम है नर्वदा के मद्पिदेश की गंगा मैकाल सुता स्वमोदेवी तता रेवा ठीक है नर्वदा के अन्ग नाम है आंगे बात करें नर्बदा नदी मदबदेश के 15 जिलों से गुजरती है पूछा जा सकता है कई बार पूछ लिया गया भी है कि नर्बदा नदी मदबदेश के कितने जिलों से गुजरती है तो आपको बता देना 15 कौन-कौन से अनुपुर डिन्डोरी, मंडला, जबलपुर नर्शिंगपुर, राइसेन होसंगाबाद सिहोर, हरदा खंडवा, खरकौन धार, देवास बढ़वानी, अली राजपुर ठीक है याद रखना है नर्बदा नदी मैदानी भाग में जबलपुर के समीप प्रवेश करती है इसकी साहिक नदीयों की बात करें नर्बदा नदी की तो कुंदी है, सेर है हेनी है, दूधी है हतनी है, बंजर है सक्कर है नर्बदा नदी की साहिक नदी याँ कौन कौन सी है कुंदी सेर, हेरन दूधी हतनी बंजर और सक्कर ठीक है बाहरा नदियां बायसे सरी 32 नदियां इसमें बाय वाइंगोर से और 19 नदिया इसमें दाप्ण हो से में लिए श्था कर 31 नदिया इसकी सहीक नदिया है अब नर्वेदा नदी हो पर जो प्रियोजना हैं उड़िवारी में बात कर लें रानी अवंति भाई सागर वर्गी परियोजना जबलपूर विजोरा में है याद रखिए इसकी परियोजनाओं के बारे में पूछे तो आपको बताना है रानी अवंति भाई सागर जबलपूर विजोरा के पास है वर्गी परियोजना भी इसे बोलते है तर दूसरी है सरदा सर्दार सर्वबर प्रियोजना तो यह गुजरात राजिस्थान मध्यपिदेश महाराष्ट में सयुक्त रूप से वह सर्दार सर्वबर योजना इस पर 29 बढ़ी 135 मध्यम और 3000 छोटी योजनां निरमाड़त दीन है इंद्रा गांदी नर्वदा सागर प्रियोजना एक खन्रवबा में पुनासा बांद है तो रानी अवंतिवाई सागर सरदा सरोबर परियुजना और इंद्रा गांदी नर्वदा सागर परियुजना नर्वदा नदी की परियुजना है दर्सनी इस्थलों की बात करें तो कपिलधारा कई बार पूच लेते हैं कपिलधारा दोगदेधारा सहस्त धारा और बेडागात इसके जल्पे पात है किनारे इस्थित सहरों की बात करें नर्वदा नदी के किनारे जो सहर बसे हुए होसंगाबाद जवलपूर महेसर खरगोन ओकारेसर खंडबा और बुद्नी ठीक है नर्वदा इवं सौन नदी एक दूसरे के समान अंतर फूर से पक्षिम की और बहिती है पहाँ मद्पिदीष गुजिरात एवं महराश्ड से होकर बहिती है कहां-कहां से मद्पिदीष से फिर उस गुजिरात और महराश्ड से हरसूद बांद के डोबने से छनेरा गाउं बसाए गया सिंगलू सम्ती नर्वदा बेवास से संबंदी थे कई बार पूंच लेता है सिंगलू सम्ती किस से संबंदी थे तो आपको बता देना है नर्वदा बेवास से मेगा पाटे कर नर्वदा बचावा अंदोलन से सम्मंदी थे ठीक है आंगे बात करते हैं हम लोग दूसरी हमारी नदी है बत्कूर्ण चंबल चंबल की बात थे न तो महाभारत में बढ़े थे चंबल का परड़न महाभारत में कि राजा रती देव ने इसे उद्गेमित किया था चंबल नदी को फिराचीन काल में चर्मावती या धर्मावती नाम से जाना जाता है इसके उद्गम की बात करें तो महू इंदौर जाना पाव पहाड़ियों से इसकी 855 मीटर उचाई से यह उद्गेमित होती है समावन की बात करें तो इटावा में यमना नदी में मिलती है तो इसमें आपको याद रखना है इसका उद्गम होता है महू इंदौर जाना कि इसकी साहएक नदीयों की बात करें तो च्षिप्रा काली算द्र पारवती और बनास है मुद्य कर भी इह उत्तर पूर्ब की और बाव है इसका चंबल नदी का उत्तर पूर पूर्ब की और बाव है नदी के जलदवारा औो नालीका आपर्धन के से भिंड और मोरैne की निक रखना चंबल नदी इस पर चंबल नदी पर पर्योजनाओं की बात करें तो आपकी राज की पित्थम जलविद्व पर्योजना गांधी सागरवां मंदसौन में ये चंबल नदी पर फिर राणा पिरताप सागर तो ये चित्तोडगर राजिस्थान में जहां जबाहर सागर ये कोटा राजिस्थान में, चंबल परियोजना राजिस्थान बामद्यपदेश की सेवक्त परियोजना है, तो इस पर चार परियोजना है, कौन-कौन सी, गांधी सागरवान, राणा पिताब सागर, जहवाहर सागर और चंबल परियोजना, ठीज, इसके किनारे इसते सहरों की बात करने तो रतलाम, सिरफ़ोर, उम्मोडेना है चंबल नदी मद्धपिदेश ऀरकी सीमा बनाती है चंबल नधी मद्धपिदेश की उwasser्तूरी सीमा निरधारित करती है भी कि बात करते हैं लोग बैतवा नदी के बारे में बैत्वा नदी का उधगम जराय सेन के कुम्रा गाउं में होता है वो इसका समापन होता है हमीरपूर के निकट यमना में मिलती है ठीए इसकी कुल लंबा ही है चार सो असी किलूमीटर कितनी है 480 किलूमेटर इसकी سायग नदीयों की बात करने तो धसान और बीना है यह वो तरफ विदेश और मद्विदेश की सीमा बनाती है वैतबा नदी मद्विदेश की पाँ चीबी सबसे वड़ी नदी है याल रकी मद्धपिदिश की किनारे इसते सहरों की बात करें तो असुक नगर औरचा गुना साची विदीशा चचोड़ा इस अभी बैतबा नदी के किनारे सहर हैं परियोजनाओं की बात करें तो माता टील बात माता टीला बंद महरानी लच्चमी बाई सागर इसे बूलते हैं भांड लचेपा नदी पूर्व से उत्तर की ऊर वहती है ठीक है थ्याथ है मारी सौनाधी अ सौनती के बारे में याद रखना इसका उद्धगाम होता है सौन नदी का अमरकंठक अनुखण से विसका समापन होता है पटना की निकट गंगा में सौनदी गंगा की साहइक नदी है याद रूकन induced बरतमार में बिहार के दिनापुर के निकट गंगा में मिल जाती है ठीक इसकी लंबाई है 180 किलोमीटर यह मद्धपेदेश उत्तर पेदेश बिहार में बहती है सौन नदी किन किन राज्यों में पहती है, मद्धपिदेश, उत्तरपिदेश, भिहार, सौन नदी की साएक नदी है, जोहिला, गोपद, रिहंद, परियोजना की बात करें तो बार्ण सागर, मद्धपिदेश, उत्तरपिदेश, भिहार की सयुक्त परियोजना है, तिरह बां महानद सौन नदी के नाम से भी जाना जाता है सौन नदी की वाड़ अधिक बिनासकारी होती है ठीक है फिर उसके बाद हमारा हमारी है शिप्रा नदी इसका उद्गम की बात करें तो इंदौल, काकड़ी, वर्डी, फाहडी से होती है इसकी उद्गम उस समापन होता है उज्जेन रतला मंदसोर में बहुती हुए चंबल में चिप्रा चंबल में मिलती है ठीक है इसकी लंबाई है 1955 किलोमीटर उज्जेन इसके किनारी वसा सहर है खान बगंभीर साहिक नदिया इसकी साहिक है समुद्ध मंतन के बाद 14 रतनों का बटवारा चिप्रा तट उज्जेन पर हुआ था मालवा की गंगा कहा जाता है चिप्रा को याद रखिए मालवा की गंगा किसी का जाता है छिप्रा नदी को फिर हमारी तापती नदी कौन सी तापती नदी ये बैतूल जले की मुलताई तालाप से निकलती है समापन होता है नर्वदा के समांतर वहती हुई मद्द पिदेश की दश्चिड सीमा निरधारित करती हुए सूरत के निकट खंबात की खाड़ी में मिल जाती है इसकी कुल लंबाई 724 क्लूमीटर है इसके किनारे बसे सहरों की बाग करें तो बुरहानपूर सूरत है इसकी सायक नदी यहां है तापती की पूर्णा, बागुड, गेना, बोरी, सिवा, ककरा, पारा, वकई, का निर्मार किया, नर्वदा इवं ताक्ती नदी पश्चम की ओर वहकर एस्चुरी का निर्मार करती है, फिर हमारी तावा नदी, तावा नदी का उद्गम पच्मडी महादेव परवस्य होता है, इसका समापन होता है होसंगवाद, नर्वदा नदी में मिल जाती है, कि न करवा नदी पर ही 1322 मीटर होसंगाबाद जिलिप में याद रखिए पर हमारी काली सिंद्र इसका उद्गम हुआ है देवास के भागली गाउं में इसके समापन की बात करें तो साजापूर राजिगड में वहती हुई राजिस्तान में चंबल से मिल जाती है इसकी कुल लंब चांच हम फिर हमारी कैन नदी कौंसी है कैं कि कंट एकरी क। एकमूर से से पंता अब रफवादा जिले में से होती हुई है ये यह मनाय नदी में समाहेत हो जाती है के नदी का प्राजिए नाम सुक्तमति देनावती था पर हिर बैंगंगा इसका उद्गम सिवनी परसबाड़ा पठाल से और इस पर प्रियोजनाओं की बात करने तो अपर बैन गंगा संजर प्रियोजनाओं बैन गंगा नदी पर है बैन गंगा का अननाम है वेवा और दिदी है महडाश्ट की वार्दा नदी से इसका संगम प्राण हेता कहलाता है बेन गंगा दच्छन मद्विदेश की और बहने वाली एकमात नदी है याद रखें फिर बात करें अंगली है टॉंस नदी कौन सी टॉंस नदी कि टॉंस नदी सतना जिले के मेहर में केमूगर पहाड़ी से निकलती है वो इसका समापन वीबा से होकर सिर्शा के पास गंगा उतर्फदेश में नदी में मिल जाती है टॉंस नदी गंगा में मिलती है साहिक नदी साहिक नदीयों की बात करें गंगा इसकी स्टॉंस की तो वीहर बबेलन है टॉंस नदी का फिराची नाम तमसा है प्रेक कुवारी नदी इसका उद्गा में सिवपुरी पठार भिंड़ जले की लहार तैसील में होते हुए सिंध नदी में मिल जाती है ठीक है प्रें तो आश्ड़ा राजगड़ और साजापर है कि पनाती है तो इससे पूरी पठार से निकलती है और चंबल में मिलती है पूरी ए 170 Victoria में इसकी लंबाई है एक सो असी कम्गों के भाले महत्पूर त्त्त अ मालबा की गंगा छिपरा नदी को कहा जाता है है नर्बदा नदी भारत के उत्री तथ दश्च्री भागोनों के बीच विवाजक रेखा का कार करती है मद्विदेश में प्रभावित होने वाली नदियां प्राइद दूईपीय नदिया हैं मद्विदेश के अमरकंटक से तीन किलूमीटर के अंतर से दो नदियां मद्विदेश के नर्बदा एवं तापती नदी डेल्टा ना बनाकर एश्चुरी का निर्मार करती है मद्विदेश में उत्तर की और बहने वाली नदियों में चंबल, सौन, कैन बैतभा सामिल है मद्विदेश का सबसे उच्छा जलबपात है चचाई जलबपात महाकभी केसवदास के लिए बैतभा का तट आकरसर कपिधान के इन्द था उन्होंने अपनी किर्ती रसिक फ्रिया में उन्होंने इसकी महिमा का गान किया है तमसा कौलिक मस्पुराण वालमी की रामाइड वामन एबंबायु पुराण में भी हुआ है बालमी की रामाइड के बालकंड में सौन नदी को सुबागदी का गया है मेग दूत में कालीदास ने चर्माबती का उलेक किया है चम्मल का बैत्वा नदी का उलेक माडबटने कादंबरी एवं कालीदास ने मेग दूत में किया है नर्वदा नदी का आपरवाचित तेरानबे हजार एक सो असी वर किलो मीटर है नर्वदा नदी मद्वदेश गुजरात की जीवन रेका कहलाती है यह नदी महराष्ट में भी बहती है नर्वदा फश्चिम के और बहने बाली भारत की सबसे बड़ी नदी है सौन नदी दच्छिड से उत्तर के और बहती है उत्तापती नदी मद्वदेश महराष्ट गुजरात में बहती है आँगे बात करते है एक संचिप्त बर्डन है नर्वदी नदियों का मद्वदेश क इनके नदियां हो गए आपकी उद्गम स्थल हो गए अंतिम स्थल हो गए लंबाई हो गए जो तत्थ हैं आपको याद रखना है नर्वदा नदी इसके अन नाम है मिकाल सूत्ता सौमोदीवी रेवा नामोदेश इसका मरकंठक से होता है उद्गम अनुपुर से खंबात क ढभाव के लंबाई हो मद्वदेश में इसकी लंबाई 117 है 1070 km आ है इसकी दिसा है पूर्व से पश्चिम, इसकी साहेक नदिया है, तावा, कुंदी, सक्कर, उंटी, हत्नी, एक तालीस नदिया इसकी साहेक नदिया है, और मद्वदेश के पंद्रह जिलों से प्रभावित होती है, फिर है चंबल, धर्माबती बोलते हैं, इसका उद्गम है जाना पाव महू, यह यमना एटावा की पास मिल जादी यमना नदी में, इसकी लंबाई है 965, दिसा है पश्चिम से उत्तर तथा अंत्ता पूरू, साहेक नदियों में काली संद, छिप्रा पारवती है, फिर है ता 24 किलो मीटर, इसकी दिसा है पूर्व से पश्चिम, साहेक नदी है पूर्णा, फिर है सौन नदी, तो ए अमरकंटक अनुपूर से निकलती है, और गंगा से दीनापूर की निकट बिहार में मिल जाती है, इसकी कुलंबाई 780 किलो मीटर, इसकी दिसा है दच्चन से उत्तर थिरपूर, साहेक नदी है, जोहिला और रियद, फिर है बैत्वा, जिसे बैत्रावाती कहते हैं, यह निकलती है कुमरा गाओं, वो रायसें से, और इहमना नदी में मिल जाती है, इसकी कुलंबाई है, 480 किलो मीटर, भालकुल्ण चल्पेपाद इसी पर है, विदीसा आए, इसी के किनारे स्थित है, फिर है हमारी छिप्रा नदी, काउन सी, छिप्रा, यह निकलती है काकरीवडी इंदोर से, चंबल में मिल जाती है, 195 किलिमीटर इसकी लंबाई है वो जेन महाकाले सुर इसी के किनारे है फिर तावा नदी यह निकलती है महादेव परवद पच्मडी से नर्वदा नदी में मिल जाती है इसकी कुल लंबाई है 172 किलिमीटर तावावांद होसंगावाद में मद्धिश का सबसे बड़ा लंबा बांद है ठीक है याद रखना तावा नदी पर फ्रहसंद इस सिरोंज गुना से निकलती है चंबल में मिल जाती है फिर पारवती सिहोर से निकलती है चंबल में मिल जाती है वर्धा वर्धन से कर मुलताई से निकलती है वैन गंगा में मिल जाती है सक्कर इह अमर वाड़ा चिदवाड़ा से निकलती है और नर्वदा में मिल जाती है बैन गंगा फरसवाड़ा सिवनी से निकलती है गोदावरी में मिल जाती है कुमारी इस सिवपुरी से निकलती है सिंद में मिल जाती है गार इस लखना सिवनी से निकलती है ठीक है यह थी हमारी फिर्मुक नदिया आ अब बात लेते हैं हम लोग। नदियों के किनारे बसे प्रमुक नगरों के बारे चीक कई बार पूंच लेते हैं यह नदियां होई आपको एक नारी बसे से यह तो नर्वदा इसके किनारे बसा हु탁 है अमरकंठक झाल नर्बदा के किनारे होसंगाबाद भी है नर्वदा के किनारे नेमावर पुनासा भी नर्वदा नदी के किनारे बसा हुए है फिर आपका वहेसुर भी नर्वदा नदी के किनारी है धार भी नर्वदा नदी के किनारी है निवाड मंडला वडवा है नर्वदा किनारे मंडले सुर भी है ज देवल पूर भी नर्वदा नदी के किनारी है नरसिंग पूर भी नर्वदा नदी के किनारी ही इस्ते थे ठीक पर हांडिया यह भी नर्वदा किनारी है उकारेसर नर्वदा नदी के किनारी है बढ़वानी भी नर्वदा नदी के किनारी ही इस्ते थे फिर पारवर्दी नद नदी के किनारे की बात करने तो याद रखना आश्टा साजापूर और राजगर ये तीनों पार्वती नदी के किनारे हैं चंबल की बात करने चंबल के किनारे हैं महू मुरेना दतलाम सेवपूर बैतबा की बात करें हम लो बैतवा के किनारे है सांची, गुना, और चा, विदीशा और ताप्ती के किनारे आपका है बुरहानपुर, मुल्ताई ठीक है तवा नदी के किनारे पच्मडी और तवानगर और टौंस नदी के किनारे है सतना ठीक है तुर है बैन गंगा बेन गंगा नदी के किनारे है बाला गाट, काली संद नदी के किनारे है सौनकच और बागली, सिंद नदी के किनारे है दतिया और सिपुरी, छिपरा नदी के किनारे आपको पता ही है और जन है, विचिया नदी के किनारे है रीवा, खान नदी के किनारे है इंदोर, माही नद अब बात करेंगे हम लोग पिर्मुक जल्पपातों के बारे क्योंकि बहुत पार इससे कुश्चन पूचे गए पिर्मुक जल्पपात तो सबसे पहले धुगाधार जल्पपात तो नर्वदा नदी के किनार है जबलपूर में ठीक बेडा गाट फ्रे दुग दिधारा जल्पपात यह नर्वदा नदी पर है अनुकपूर में धुगाधार कहा है नर्वदा नदी पर जबलपूर के पास और दुग दिधारा यह अनुकपूर में नर्वदा मंधार जल्पपात यह नर्वदा उमकारेशन में कपिल जल्दारा प्रिपाद नर्वदा नदी के किनारे है अनुपुर में सहस्त धारा जल्दारा प्रिपाद नर्वदा नदी के किनारे महिसर्ख खरगौन में दर्दी जल्पे पाद ये भी नर्वदा नदी के किनारे हैं हंडिया वड़वाय के मद्द उमकारे सुर में भालकुंड जल्पे पाद सागर्प में हैं बीना नदी के किनारे दर्चेश फाल जल पे पाथ पचमडी में सत्पोडा राष्टी उद्ध्यान के पास अपसरा जल पे पाथ पचमडी में सत्पोडा राष्टी उद्ध्यान के पास रजत जल पे पाथ पचमडी में ये भी सत्पोडा राष्टी उद्ध्यान के पास भी फाल इस भी सत्पोड राष्टी उद्ध्यान की पास ही है पाताल पानी जल्पे पाथ चंबल नदी पर है इंदौर में चुलिया जल्पे पाथ चंबल नदी पर है बंदोसोर में राहत गड़ जल्पे पाथ बीना नदी पर है जो सागर में जाड़ी दाहा जल पर पात इस चम्मल नदी पर है इंदोर की निकट संकर खो जल पर पात है जामने खावनी अब्यारन के पास है बहुती जल पर पात वीहड रीवा की निकट है चचाई जल पर पात वीहड में नदी पर रीवा में पांड़ा जल पर पात पन्ना की निकट है क्योटी जल पर पात वीहड नदी पर रीवा में फीयावन जल पर पात रीवा की निकट पुर्वा जल पर पात रीवा की निकट ी 21 मद्पी देश्र की घंगा मद्पीदेश की घंगा को लेकर अडर्वधर वा बैतवानाती कь प्रवेबाद है इस्पेस्वर का मानकुत ow नर्वधर है क्योंकि गंगा होना उसकी पवेथ्टा इवं धार्विक्ता का घोतक है ना कि पिदूसन का इस आदार पर नर्वदा ही मद्वदेश की गंगा है यहीं तत मद्वदेश हिंदी अकादमी के पुस्तक में दिया गया है इसके आदार पर हम कानूनी तोर पर आयोग के समख चिस पुस्तक को सबूत के तौर पर प्रेश कर सकते हैं हालाक इसामनतर पुस्तकों में बैतवागो मद्पिदेश की गंगा लिखा गया है याद रखे आपको नर्वदा याद रखना है आगे बात करते हैं अब बात करते हैं हैं पिमक नदिया और उन पर बने जो बांद उने देख लेते हैं तो नर्वदा साघर या इंद्रा से नर्वदा नदी पर बने व Biem चंबल नदीपा बना हुए जवाहर सागर यह भी आपका चंबल नदीपर है राणा पृताब सागर यह भी चंबल नदीपर है याद रखना गांधी जवाहर और राणा फृताब सागर यह सभी चंबल नदीपर है वारना वांद वारना नदीपर है राजगाट वांद वे ब पर यह उप्रमुक नदियों की प्रवाय दिशा प्रमुक नदियों की प्रवाय दिशा किस दिशा में ये बहती है तो इसमें याद रखना है आपको पुर्वाई की दिसा हो गई यह नदियां हो गई मिलने सन तो पूर उत्तर में बैथवा यह चंबल में महीं नरवदा तापती एक हमबाद की खाणी में मिलती हैं दच्छन में बेनगंगा यह वर्धा में मिलती है उत्तर हमें चम्बल केन तावा यमना चम्बल नर्वदा में मिलती है ठीक हो तीनों याद रखिए तो यह हमारा चटवा चप्टर था जल संजादन अब बात करेंगे अंगले में साथवे चप्टर में सिचाई एबं नदी गाटी परियोजनाओं के बारे में ठीक है हेलो दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे मद्धपदेश सामान ग्यान के बारे में तो इसमें हम लोग बात कर चुके थे जल संसादन देख चुके थे मद्धपदेश परिपेक्च में अब बात करेंगे हम लोग सिच्चाई एबं नदी गाटी परियोजनाओं के बारे याद रखिए जितने भी आपके चेप्टर कतम हो चुके हैं वो सभी मद्विदेश सामान ग्यान के नाम से जो आपकी प्ले लिष्ट हो ची है उसी में पढ़े हुए हैं तो सिचाई परियोजना राज में सबसे पहले पहली सताबदी में चंदेल बंस ने सिचाई के लिए खजुराहों में तालावों का निर्माण कराया था सबसे पहली जो नहर थी आपकी 1923 में बालागाट चले में बैन गंगा नहर बनाई गई थी 1927 में ग्वालिया रियासत में पगारा बांद बनाये गए था 1933 में पलकमती सिचाई तालाब भुपाल में बनाये गए था 1936 में बालागाट चले में मुरम नाला का निर्माण किया गए था राजी की अर्थ विवस्ता किर्सी पिधान है जिसमें सिचाई का विसिसमत है राजी की जो दस फिर मुक नदियों में वारसी कॉस्तन 18,500 मिलियन घंड मीटर जल की उपलब देता है जिसमें से लगबग 56,800 मिलियन घंड मीटर जल पिधेश को आवंट थे जो कुल उपलब दे जल चेत का 29,730 बश्त दो 2014 में सुद्ध सिंचित चेत आप था 9,584,000 हेक्टर जो घटकर 2015 सुले में 9,284 दिसमलो 5,000 हेक्टर हो गया इस फिकार गर बर्ष्त की तुल्ना में 3 दिसमलो बारे पितिसत की कमी रही है बर्ष्त 2015 सुले में सुद्ध सिंचित में सरवादिक चेत से चाई पितिसत चाई का पितिसत है 20,95 तथा अन्य सिरोतों से सुद्ध सिंचित चेत का पितिसत है 12,29 जल्व संसादन विभाग द्वारब भी है मद्यमिवों लगू से चाई उजनाओ के माद्यम से बर्ष्त 2016 सुले सत्रह में अग्यतन लगभग 28.697 लाग हेक्टर से चाई चमता का उप्योग किया गया है समस्थ फसलों का सिंचित चेत बर्ष्त 2015-14-15 में 10,300,000 हेक्टर है वर्ष्त 2015-16 में 10,000,000 हेक्टर रहा सरवादिक सिंचित जिले हैं याद रखना इन इन पॉइंट को याद रखना है क्योंकि पहुचे जाते हैं कर द बाद सरवादिक सिंचित जिले हैं दतिया 66.46 पितिसर फे उसके बाद से ओर है आपका फिरे मुरेना फिरे गवाली है नियुनतम सिंचित जिलों की बात करें तो दिंडोरी 0.58 पितिसर फिरे मंडला फिरे अनुपो कुल किरसी रखवे का सिंचित पितिसर थे 31.28 पितिसर फिरे कुल बोया गया चित फल 2014-15 में 23,913 हेक्टर सुद्ध बोया गया चित फल 15,455 हेक्टर कुल सिंचित रखवा 8,965 हेक्टर सुद्ध सिंचित रखवा 9,584 हेक्टर सुद्ध बात करते हैं सरवादिक सिंचित पितिसर बाला जिला है आपका दतिया सरवादिक तालाब सिंचित जिला है पूर्वी मद्ध पिदेश सरवादिक सिंचित छित की बात करने तो चमबल गाटी को त्री मद्ध पिदेश चित इसमें ग्वालियर मुरेना अवत दतिया है बुंदेलकंट छेत से टीकमगड, नर्वदागाटी छेत से अपका होसंगाबाद, राज के नदी वेशनों में 81.05 अरव गन मीटर जल है, राज में सुद्ध भूमी गजल का क्यूपलब देथा, 35.03 अरव गन मीटर है, सबसे कम भूजल भंडार अन बूर्खान पूर जले म सथा सबसे अधिक संभावित भूमी का जल्व होसंगाबाद जले में, ठीड़, राज में सुद्ध सतही जल की मात्रा 56.08 अरव गन मीटर है, राज में पित्ती वर्स उपलब देथ सभी विरकार की जल की मात्रा 91.08 अरव गन मीटर है, आरजिस सचाई चमता सबसे कम पूर संहानपूर जले में, अरजिस सचाई चमता सरवादी खोसंगाबाद जले में, ठीड़, सुद्ध सिंचित छेत है, आपका दतिया जला, सबसे कम है दिन्डोरी जला, ठीड़, पश्च्च मद्ध पिदेश में सचाई का पर मोकसाधन कुए है, राज में सुद्ध बोए ग चित्रों में होता है, भूमीगत जल के विकास का नियूनतम इस्तर है मंडला में, और अधिकतम है आपका रतलाम में, ठीड़, राज में अत्यदिक भूमी जल का दुहन इंदोर, को जैन मंदसोर, साजा को रतलाम जलों में होता है, इस कारण इन पंच्याज जलों को काला जला कहा जाता है, डीजल पंपों का प्योग मुक्रोप से चंबल तथा बुंदीलखंड छेत्त में होता है, राज में सरबादिक छेत्पल पर नहरी सिचाई, तवा परियोजना की द्वारा होता है, अन्न सरोतों द्वारा सरबादिक सिचाई, सागर, दंगो, पन्ना, कट फठनी उमरिया सेहडो और जिलों में की जाती है, तालावं द्वारा राज में सरबादिक सिचाई, बालगाट एविम्शिवनी जिली में की जाती है, नलगूपय द्वारा सिचाई का साग słap, सक्य해서 केंड़र मुक्रोप से मालावाचेत में है, ते कुगों द्वारा सिचाई होती है पश्चिमी मद्ध के इसमेह देख ठीक पबन्चक्की से सरवादी आपके सिचाई इंदोर जले में होती है चमल गाटी वाला गाट बुंदिलकन में सिचाई का पिरमोक साधन नहरे हैं आपकी माता टीला बांद परियोजना को राजगाट परियोजना यारानी लच्ष्मी बाई सावर परियोजना भी कहते हैं ठीक माता टीला बांद को नर्वा नर्वदा नियंतरन फ्राधी करन का गठन 1916 में हुआ था मद्विदेश में उपलवद जल संसाधनों को समुच्ची तेवं समनविद विखास के लिए 1956 में जल संसाधन विभाग की स्थापना की गई मद्विदेश से चाई ओध बहन निगम की स्थापना 1916 में की गई यहां कड़े आते रहते हैं याद रगिए अभी जो नए आये होंगे 2019 में उन्हें देख लीजे ठीक हमने भी बात की थी मद्विदेश करें टप यह स्वाली लेक्चरों में ठीक है उन्हें जाकर देखें बात करेंगे हम लोग विवाद समाधान के लिए गठित सम्तियों के बारे में यह आप से पूंची जाती है खोसला कमीटी 1964 में नर्वदा जल विवाद निराधी करण उन्निस सो नत्र में सिफुद्दीन सोज समिती 2006 में केंद सरकार दोरां गठित सुंगली सम्तु समिती विश्थापंस की समस्या यह तू ठीक बात करते हम लोग मद्विदेश की नदी घाटी परियोजनाओ के बा चंबल गाटी परियोजना मत्विदेश की पहली परियोजना है इसका प्याराम उन्निस सो चंग्मन त्रेपन चंग्मन में हुआ है यह मत्विदेश ततना राजिस्थान की सयुक्त परियोजना है इस परियोजना के इंतर है चंबल नदीपर गांधी सागरवान मंदसोर मे 115 मेगाबाट तरहे आपका राणा सागर चितोड के रावर भाटा में तरहे जवाहर सागर कोटा बैराज ठीक है तो याद रुखना गांधी सागर, राणा सागर जवाहर सागर चम्मल पाए इस पर यूजना का पित्थम चनेट 11,00,00 एकड़, छेत्की से चाई चम्मता अर्जित करने का लक्ष था इस परियूजना का कुल विद्धुद उत्पादन चम्मता है 386 मेगाबाट फिर है आपकी वाहर सागर परियूजना पांसी वाहर सागर परियूजना परियूजना जोसन नदीपर निर्मत इसकी कोल विद्धुद उत्पादन चनता है 435 मेगाबाट यह परिजन परियूजना 1989 से फियारम की गई तथा सहडोल के देव लोग के पास बान निर्मते इसमें मद्पेदेश का हिस्सा है 2,86,689 एक्टर फिर है आपकी नर्वदा गाटी परियूजना नर्वदा उसकी सायक नदियों परिस्तित यह परियूजना मद्पेदेश महाराष्ट गुजरात की सेउफ्त परियूजना है 23 अक्टूबर 1984 स्रीमत्री इंद्रा गांदी द्वारा इसका सिललन्यास किया था इस परियूजना में 29 बेहद 135 मद्यम और 3000 लगू से चाई परियूजना इसम ले थे इसके इंतगत इंद्रा गांदी बांध फुनासा खंडबा तसा सरदार सरोबर गुजरात के नोगाओं में इस्तित इस परियूजना की कुल बिद्धुत लागात है उत्पादन 3000 मेगाबाट मद्यबदेश के खंडबाज लेके गोगला गाओं एवं हर्दा के खरदना गाओं में नर्बदा नदी पनिर्मित इंद्रा गांदी सागर्वान एवं ओकारे सुर्वान के डूप प्रभाविद के रामीड लोगों द्वारा 26 जुलाई 2012-13 सेप्टमब्र 2012 तक देश का पहला जल सकते आगए शुरूँगा था यहाँ फिर आपका राजगाट परियजना राजगाट परियोजना के बाद में याद रुकणा है बैतबान दी परस्त थे मद्देश और उत्तर परियोजना है 1200 बातर में राजगाट परियोजना कमाता टीला यह अलच्छंवाइ परियोजना के नाम से भी पिर है आपका परियोजना में पूरे कमांड चित्य में भूमिगत नदी प्रिणाली से सिचाई सुब्दा मिलेगी अनप परियोजना में आपकी में सामिन है चोरल नदी कौनसी चोरल नदी परियोजना मदविदेश की पहली अंतर गाटी परियोजना है फिर कैन बैतवा लिंक परियोजना मदविदेश के पन्ना राष्टी उद्यान से होकर गुज़ेगी कैन बैतवा लिंक परियोजना से मदविदेश की 4.90 लाग हेक्टर गुमी की सिचाई हो सकी है कैन बैतवा लिंक परियोजना के लिए 25 अगस 2005 को मंजूरी में लगई थी इसकी कैन नदी का कैच्मेंट एरिया 28,58 बर किलुमीटर है जिसमें 24,472 बर किलुमीटर चेत मदविदेश में ततासेस उत्तर पिदेश में आता है नरवदा चिपरा सिंगस्त लिंक परियोजना नवंबर 2012 से प्यारम की गई इस परियोजना तीन चेड़ों में पूर्ण होगी फिर जल अभिसे कभीहन इसके तुरुआत हुई थी दो अपरेल 2006 से जल आवर्थन योजना का सिलनयास दारजले की दिलावारा जिले छित में किया गया फिर नरवदा जल योजना का किन्द तरकार कि सहयोग से वोसंगबाद के परिया में सिलनयास किया गया इसका ठीक बात करते हैं मत्पितिस की फिरमुक परवस परीवजनाओं के बारे में ठीक है एक स्टारणी के रूम में यह परीवजना है आपकी पहले भी बात को चुके हैं कुछ के बारे में कुछ है नहीं होंगी उन्हें देख लें आपकी यह चंबल है 1905 में निर्मार तीन चड़ों ह यह अमना की सायक नदी चंबल पर रिस्तित या मद्विदेश राजिस्थान की सहिफ्ट परियुजना है या देश की दूतरी बड़ी नदी घाटी परियुजना है थिर आपकी नर्वदा घाटी परियुजना इस पर ऐसतर 1984 में सरदास तरूबर इंदरा सागर और महेसर ए राजस्तान दिस से लार्मान विद्ध होते हैं 3000 मेगावाट कोल विद्धुत उत्पादान 27.5 लाग हेक्टर से चाहिए इंदरा सागर 1.3 लाग हेक्टर चेथ ओकारेसर बांग से 2.14 लाग हेक्टर चेथ से चाहिए फिर बर्गी परिवजना रानी अवंति वाज सागर परिवजना है नर्वदा नदीपर है इससे लावान विद्ध होते हैं जबलपूर वापका मंडला स्योगनी इसकी 1.5 लाग हेक्टर से चाहिए चमता है ठीक है यह प्यारमूती 1971 में फिर बर्गी पर अफवारतन यह नर्वदा बर्गी नगर में जबलपूर कटनी रीवा 17 से लावान विद्ध होते हैं 2.45 लाग हेक्टर से चाहिए बुमी इसकी चमता है फिर है आपकी यह जोवट चंसेकर आजात परिवजना इसका नाम है हथनी नदीपर है अली राजपर से लावान वेत होते है नहीजार आठसो आटालीस से सचाहिए चमता हुचक आप अपड़ बेदान नदीपर है और खरगोन में खरगोनस से लावान विद्ध होते हैं 523 लावान विद्ध हुल्मी yoga. 523 कि मीटस Preset Snarek नदीपर hem चितवाड़ा वधार से लावानवित होता है. 15 मेगाबाट बिद्धुत उत्पादन निजी चितवारा किया जाता है. पर अधावा परियोजणा इस तावा नदी पर है इससे हौसांगबाद लावानवित होता है. 33,00,000,00 एक्टर से चायो 20,000,00 कलोबाट बिद्धुस उत्पादन होता है हलाली परियोजना सम्राट असोग निशाग है यह हलाली नदी पर है विदी साव राय से इससे लावान विद्धुत होते हैं इसका निर्माड हुआ उनिस सो तेहतर चेतर में सिचाई चमता बर्कमान में दो दसंबलो 47 लाग हेक्टर है ठीक फिर है आपकी बांड सागर परियोजना एसोन नदी पर है रीवा उसीदी से लावान विद्धुत होते हैं 400 मेगा वाट विद्धुत उत्पादन तथा एक दसंबलो 53 लाग हेक्टर से चाई 1978 से प्यारा में माताटी लाग वान परियोजना रानी लच्चमिभाई मध्यपिदेश में एक दसंबलो 16 लाग हेक्टर चित उत्तर पिदेश महाराष्ट की परियोजना है 63,338 हेक्टर चित में से चाई होगी से मध्यपिदेश का चित बाड़ा महाराष्ट का नाग परियोजना है इससे लावान पितोंगी। फिर आपकी बाग परियोजना है यह बाग नदीपा महराष्ट और मध्यपिदेश में इससे लावान पितोंगी। सिर्पूर गाव में बांत बनाए गया, वा महराश्ट में चित में सचाई होगी, फिर है 52 राजीज सागर, ये 52 नदी पर हैं, वाला घाट मद्देश, भन्णारा महराश, मद्द पेदेश पा महराश्ट की सहीपपरीुज़ना है, मद्द पेदेश में 18615 हेक्टर, वा महरा मद्विदेश महराष्ट इससे लावानवित होते हैं बाग की फूरक परियोजना है केन बहुत देशी है ड्रेटर गंगव एक केन नदी पर है छतरपुर पन्ना इससे लावानवित होते हैं मद्विदेश उत्तर पर इसकी परियोजना है फिर अपन नर्वदा इनर्वदा न नदी पर है बड़वानी में 13,760 हेक्टर सिचाई 26 हालोन नदी पर है मंडला में 11,736 हेक्टर छित में सिचाई होती है फिर पुनासा इंद्रा सागर नर्वदा खंडबा में हैं, खंडबा लावन वित होता है, 35008 हेक्टर से चाहिए फिर मान न दी करें, मनावर धार है, 15 050 हेक्टर सेचाहिए, 2006 से प्यारमवई और्मिल परियोजना और्मिल नदी पर है चतरपुर से लावानवित होता है मद्ध पिदेश उत्तरपिदेश में इसका 60, 90, 40, 90 में बटवारा है फिर आपका सिंगपुर बैराज ये और्मिल नदी पर है इससे आपका चतरपुर लावानवित होता है और मिल पर यूजना के अंतरगत पिस्तावे थे फिर बारणा बारणा नदी पर है रायसें सेहुर इससे लावानवित होते हैं 6,290 एक्टर से चाही चमता है इसकी बहांडे नयर वैतवा नदी पर है ततियाग वाली अर्विंड से लावानवित होते हैं 44,535 एक्टर से चाही चमता है इसकी अपर बैन गंगा संजय सरोगर यूजना बैन गंगा नदी पर है बालागाट और आपकर सिविनी इससे लावान वित होते है बारसिक से चाही चमता है इसकी एक लाग 3,722 एक्टर 1972 से प्यारम होई पर थावर परियूजना इस थावर नदी पर है मंडला इससे लावान वित होता है 18,212 हेक्टर से चाही चमता है 1977 से प्यारम होई कोलार परियूजना कोलार और मिल बांग उत्तर पर दिश नहर निर्मार मद पर दिश द्वारम इससे और में 45,087 हेक्टर चित में से चाही के लावा भूपाल को पेजल की उपलब देता है 68,887 हेक्टर कोल से चाही चमता है माही परियूजना ये माही नदी पर है इसका उत्गमधार में माही नदी का इससे लावान वित हैं धार और जावुगा दो बांग दो नहर है और 18,570 हेक्टर से चाही चमता है इसकी फरे सुकता परियूजना ये सुकता नदी पर है इसस से खंडवा आपका लावान मित होता है, 18,583 हेक्टर चित में सचाहिए, फरे सिंध परियोजने, सिंध नदीपर शेवक परियोग वाली अरिस से लावान मित होते हैं, 35,200 हेक्टर पर सचाहिए, फरे रंगवा परियोजने, कैन की सायक नदीपर है, छतरपुर में, मद्यपेदेश वा उत्तरवेदेश की सहयुक्त परियुजना चतरपुर में 16190 हेक्टर से चाहिए हुगी इसे फिर आपकी चोरल नदी इस चोरल पर है महू और इंदोर इससे लावन मित होते हैं 500 हेक्टर छेत में से चाहिए 1978 में ये सुई के सुई थी दजला, देजला, देवडा एक कुंदा नदी पर है खरवोन इससे लावन मित होता है 9000 हेक्टर छेत में से चाहिए इसकी फिर मुक नहरे वाच्छेत बैन गंगा ये बैन गंगा नदी पर है वाला गाट महराज का ला राजिला, फिर चमबल नहरे चमबल नदी पर है कि सिवपरवालियर मंद सोन नीमच नोरे मलड़ियं बैतवा नदी पर है बहातना नदी पर हो संगबाद रायसन और सेहर इस सेी लावन गंध होते, तावान है यह होसंगाबाद में है होसंगाबाद जले इससे लावन वित हुता है राजगाट बाई तटकीन है इस सुपुरी गुनाव दतिया से लावन वित हुता है राजगाट दाई तटकीन है यह टीकमगड़ा हुता है इससे लावन वित दतिया नहे दतिया वागवालि कि अब आट पे में हम लोग बार करेंगें मिर्दा के बारे में मद्विद इसकी परीच्च में मिट्टी देखेंगें हम लोग ठीक है इसमें हम लोग लेक्चर में लोग बात की थी शिचाई एवं नदी घाटी परियोजनाों और इसमें वक्रलण में मिट्टी के बारे में मद्विद इस के परीपेक्च में याद रुकिए हैपके जितने में भी मद्द्देश से सम्मंदी चेप्टर खतम हुए वो सभी मद्द्देश सामान ज्यान की नाम से जो आपकी पिले लिश्ट सुची बनी हुए उसी में डले हुए ठीक है भारत भारतिय भूमी मिर्दा सरविक्षन विवाग ने मद्द्देश की मिट्टी को पांच इस्थानी ये लोग क्या कहते हैं काली मिट्टी को भर्री या कनहर मद्द्देश में सरवादिक पाई जाने वाली मिट्टी है दक्कन टैफ मालवा के पठार में बैसाल्ट नामक अगने चट्टानों से निर्मित यह लावा मिट्टी है काली मिट्टी में चीका और बालू निर्मित लोहे और चूने की पिदानता है जोहे की अधिकता से इसका काला रंग चूने की ऊपस्तिती से आदिता गयहन करने की चमता है इसका काली मिट्टी कि 510 लाख ही कर छेत फल यानि कि 48 पिती सत में पाई जाती है मद्धिस में काली मिट्टी को कपास किरसी के लिए सर्वुत्तम माना जाता है इसलिए इसे कपासी मिट्टी भी कहते हैं काली मिट्टी को रेंगुर मिट्टी भी कहा जाता है याद रखना है काली मिट्टी में फॉसफेट, नाइट्रोजन, जैप पदार्थों की कमी होती है फिर आपकी दूसरी मिट्टी है लाल पीली मिट्टी दूसरी सरवादिक मात्रा में पाई जाने वाली यह मिट्टी बुंदेल खंड के कुछ भाग तथा बदगेल खंड में यह पाई जाती है विसिसकर मंडला, बालागाट, सीधी साइडोल जिलों में पाई जाती है लाल पीली मिट्टी का निर्माण, आर्कियन, धारवाड तथा प्रमोकता गौडवाना काल की चट्टानों के रितू छरन से हुआ है लाल पीली मिट्टी का रंग निर्धारन फेरेक ओकसाइड की मातरादवारा नेधारित होता है लाल पीली मिट्टी का पी अचमाण 5.5 से 8.5 पितीसत तक यह मिट्टी अमलिये से छारिये होती है याद रखिए जब 7 से जाना हो तो उचारिये होती है जब 7 से कम हो तो अमलिये होती हो और 7 हो तो उदासीन होती है ठीक पी एच स्केल पर इसका मान अगर 7 है तो यह उदासीन है 7 से जाना है तो उचारिये है और कम है तो अमलिये है ठीक लाल पीली मिट्टी चाबल की किर्सी के लिए अधिक उपयोक्त मानी जाती है लाल पीली मिट्टी में हियूमरस, हियूमस तथा नाइट्रोजन की कमी होती है आँगे बात करते हैं जलोड मिट्टी के बारे में जैसे काप मिट्टी भी कहा जाता है जलोड मिट्टी या काप मिट्टी राज के उत्तर पश्चम जिलों जैसे भेंड मुरेना से उपरी ग्वालियर में या छित या छारिय फ्रक्ती की मिट्टी है कहां कापाई जाती भेंड मुरेना से उपरी ग्वालियर में इसमें एलिव वाइल, मिट्टी या दौमट मिट्टी भी कहते हैं से जलोड मिट्टी का निर्माट बुंदेलखन नीज के रितू, चरन तथा चम्बल नदी द्वारा निच्छे पित पदार्थों से हुगा है जलोड मिट्टी में नाइट्रोजन, जैप तथा फासपूरस क कमी होती है, जलोड मिट्टी के तीस लाख एकरचेत पल में पाई जाती है, जलोड मिट्टी, जलोड मिट्टी का फियचमान साथ या उस्यदिक होता है, जलोड मिट्टी में बालू सिल्क, मितिका का अनपात 50 अनपात है, 19.6 अनपात है, 29.4 अनपात है, जलोड मिट्टी म लिए सर्सों सबसे जाना कहा होता है आपका भेंड मोरेना में जलोड मिट्टी की में और बर रखता और रखता अधिक होती है उत्पाप जलोड मिट्टी छेत में मिलदा अपरदन को रेंगती हुई नित्यू कहा जाता है यह चंबल वहाव छेते मद्विदेश के उत्री भा भावित हैं इसे ठीक है यहां जो चंबल नदी है वो सबसे जाना अपरदन करती है फिर आपकी कछारी मिट्टी बाड में वहाकर लाई गई हुआ है मिट्टी जो नदियों द्वारा अपने अपवाज छेत में बिच्छा दी जाती है कछारी मिट्टी कहलाती है चंबल की बलूई मिट्टी इसे लाज रहतीली मिट्टी भी कहते हैं बुंदेल खने के कुछ भाग में रेत और बालू से मित्रित मिट्टी पाई जाती है जो नीस ग्रेनाइड चटानों की तूटने से बनती है अब इसमें हम लोग बात कर लेते हैं एक सायनी के रूम में ठीक है चायट के रूम में सभी मिट्टीओं को देख लिते हैं मिट्टियों का बेवरण विसे स्ताय और छेत Ball तो फेहली आपकी मिट्टी यह मुखञटक है कर्भूनीट इसमें कमीप्ता पाई याथ ही फासप३रस अजयेब्ट्त की जे से उत्री पश्मी मद्दिफिदेश जिले हैं मुरेना बेंडगवालिय स्विपुरी स्विपुर यहां गया हूं गन्ना कपास की खेती की जाती है त्रह लाल पीली इसमें मुख गटक हैं लोहे के ऑक्साइड केल्सियम इसमें कमी पाई जाती है नाइट्रोजन और हुमरस्थ क इनकी प्रक्ति है जो अमलिये से चारिये तक है यह पाई आती है बुंदेलखंड की पठार की पूरी में जैसे कि जलेहन में मंडला वाला गाट सहडोल यहां सबसे जाना चावल मुख फसले यहां की ठीक है तरहें आपकी गहरी काली मिट्टी इसमें मुख घटक है लोहा में घुलन सील तत्त कमी है कमी है इसमें फासफूरस नाइट्रोजन और जैब तत्त होंगी फरकेती है इनकी अमलिये इनका छेत है मालवा पठार और सत्वड़ा छेत होसंगाबाद वहर दाजली में पाई जाती है इसकी मुख फसले गया हूं कपास तिलहन चना पिर आपक चूना सील में घुलन सील तत्त इसमें मुख घटक होती है और कमी होती है फासफूरस नाइट्रोजन जैब तत्त होंगी इनकी जो प्रकेती है अमलिये और इनका जो छेत है उत्तरी मालवा पठार और निवाड है जिलेहन में गुना साजापूर सेवपूर उज्यन विदी ठीक है इनमें मुख फसल है ग्याउं कपास मुणफली ज्वार आदी तरेच्छिचली काली मिट्टी इसमें लोहा चूना इभम सील में घुलनसील तत्त होते हैं इसमें मुख घटक इसमें कमी रहती फासफूरस नाइट्रोजन जैब तत्तों की इनकी जो प्रकेती है वो अमलिये हैं फिकार की इनका छेत है सत्पूरा छेत इनका जिले हैं जो चिदवाड़ा सीवनी बैतूल में पाई जाती है ग्याउं और चावल यहां की मुख फसल है फिर आपकी कछारी मिट्टी इसमें कमी है फासफूरस नाइट्रोजन की और यह अमलिये प्रक्षिती की ह होती है इसका छेत है चंबल घाटी छेत ग्वालियर भेंड मोरेना जिले हैं इसकी फेर मुख फसल है ग्याउं गर्ना का पास फिर आपकी मिस्रित मिट्टी इसमें कमी पाई जाती है फासफेट नाइट्रोजन कार्वनिक पदार्ट की इसका छेत है पठारी छेत सतना रीपा में पाई जाती है यहां जो मुख अपकी पसले है ज्वार बाजरा मोटी इनाज पाई जाती है तो यह थी हमारी मिट्टिया मद्पेदेश की ठीक है आगे हम लोग बात करेंगे मद्पेदेश की जलबायू रितू बरसा की बारे में ठीक है इन सब को हेलो दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे मद्पेदेश सामान ग्यान के बारे में तो इसमें हम लोग बात कर चुके थे लास्ट लेक्चर में देखा था मिर्दा मिट्टी मद्पेदेश की परीपेक्ष में हम लोगों ने मिट्टी चैप्टर देखा था मिट्टी का याद रखिए आपके जितने भी इस मद्धपिदेश सामान ग्यान से सम्बंदित चेप्टर खतम हो चुके हैं वो सभी मद्धपिदेश सामान ग्यान के नाम से जो आपकी प्लेलेश्ट सूची बने हुई है उसी में डले हुए इसमें बात करने माले हमगों जलबायू रितू वर्षा के बारे में जलबायू रितू वर्षा भारत के मद्ध में स्थित होने के कारण मद्धपिदेश में मानसोनी जलबायू की सभी विसेचता है पाई जाती है सभी पिदेश को जलबाई प्रियाधार पर चार भागों में विस्तित किया गया है तो अगर आपसे एक लाइन में पुछता है मत्पिदेश की जलबाई किस पेकार किया है तो आपको बताना है मान सुनी तो ये चार भाग हैं जो पहला है उत्तर का मैदान यह स्थान समुद्र से दूर इस्तित है अतेव यहां ग्रीस्म रितू में अधिक गर्मी तथा सीत रितू में अधिक ठंड रहती है उत्तर के मैदान में ठीक दूसरा है विंद्यान चल का पहाडी मैदान पहाडी भाग इस पहाड़ी भाग में ग्रिस्म रितु में अधे गर्मी नहीं होती है, और सीत रितु में साधारन ठंड पड़ती है, विद्यानचल का पहाड़ी भाग है, इसमें ग्रिस्म रितु में अधे गर्मी नहीं होती है, और सीत रितु में साधारन ठंड पड़ती है, गर्मी में जाहादा गर्मी भी नहीं होती है गर्मी रितु में जो थंद कम ओसम होता हे उसमें साधारण ठंड होती है फिर आपका है द्थीसरा नरवदा का गहाटी नरवदा घहाटी का मै। इस गहाटी के निकट से करा क्रेयखा बुझज़ती है अता ग्रीज में रितू अधिक गरम और सीत रितू में साधारण ठंड होती है ठीक फिर आपका मालवा का पठा है इस पठार की जलवाई उसाधारणता समय ग्रीज में रितू में ना तो अधिक गरमी पड़ती है और नहीं सीत रितू में अधिक ठंड होती है ठीज, अब बात करते हैं, भारत के अन्य छेत्रों के समानी मद्पदेश में भी तीन रितू में होती है, कौन कौन सी, सीत रितू, फैर ग्रेस्म रितू, वरसा रितू, तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग सीत रितू के बारे में, राज में नवंबर से फरवरी, याद इस रिति में सुर्व की स्तिती कैसी होती है भूमत रेखा के दच्छल में होती है अता मानसूनी हवाय उत्तर पूर्फ से लोटने लगती है इससे मद्वेदेश का तामान कम होने लगता है इस रेतु में मदपेदेश का आःसत तामान सीत्रूतु में मदपेदेश का आःसत तामान 20.19 डिगरी सेंटिगेट से 26.6 डिगरी सेंटिगेट के बीच होता है इस रेती पो सियाला भी कहते हैं इयाद रहे क्या भार मुईचा चपको है सीत रितु का अननाम क्या है सेयाला सीत रितु में मद्पिदेश के उत्री भागों में तामान 15 डिग्री सेंटीगेट से 18 डिग्री सेंटीगेट के बीच होता है जबकि दस्छडी भाग में 18 डिग्री से 21 डिग्री सेंटीगेट के मद्ध होता है इस रितू में कुछ बर्सा भी होती है इसे लोग मावट भी कहते हैं इस बर्सा को ठीर उत्तरफश्चिमी मद्धविदेश में दिसंबर एवं जन्वरी में चक बातों से हलकी बर्सा होती है दिसंबर जन्वरी में होने वाली बर्सा ग्यों, चना, मसूर, आधी फचनों के लिए लाप्दायक होती है यह दि हमारी सीती रितू अब बात करते हम लोग ग्रीश्म रितू के बारे में किसके ग्रीश्म रितू इस रितू में तामान मारच से जून तक लगाता लड़ता है गिरिस्मेरितू में मार्च से जून तक लगातार बढ़ता है जो दश्चिड और दश्चिड पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ता जाता है जून माहे से राज के उत्तर एवं उत्तरी पश्चिमी भागों में दिन का उच्चितम ताम मान 42 डिगरी सेंटीगेट से अधिक हो जाता है इस मौसम में मानसून, मानसूनी हवाएं समुद्ध से थलकी ओर चलती है वाईवंगंडल में नमी कम होती है एवं धूल भरी गरम हवाएं भी चलती है इस रेती को गिरीस में रितू को इउनाला कहा जाता है ठीक है क्या कहा जाता है इउनाला फिर है आपकी बरसा रितू राज में मध्ध जून से सेप्टम्बर तक बरसा रितू होती है राज में मानसूनी बरसा बंगाल की खाड़ी और अरब सागर क्या अरब सागर दोनों की ही साखाओं से होती है याद रखना मद्ध पिदेश में बंगाल की खाड़ी से भी बरसा होती है और अरब सागर से भी कि पिदेश में सरवादिक बरसा जुलाई तथा अगस्त माय में 75 सेंटीमीटर होती है पिदेश में बर्सा की मात्रा सभी इस्थानों पर समान नहीं है यानि कि अलग-अलग इस्थानों पर अलग लग है उधारन के लिए पश्चिमी मद्पिदेश के 75 cm से 90 cm बर्सा बाले भाग के बीच महादेव की पहाडी पर 150 cm बर्सा होती है मद्पिदेश में उधार बर्सा 112 cm है जिसमें पूरी भागों में अत्यदेख 140 से 115 cm तर तथा क्रमसा पश्चिमी इबं उत्तर पश्चिमी भागों में बर्सा घटती जाती है बर्सा के आधार पर मद्पिदेश को 4 भागों में बाटर गया है संबर्सा की 125 cm की रेका पूर्बी तथा पश्चिमी भागों में बिभाजित करती है यह संबर्सा रेका सीधी जबलपूर स्थिवनी से होकर गुजरती है मद्पिदेश में अधिकांस वर्सा दच्छिडी पश्चिमी मांसून से होती है याद रखना मद्पिदेश में अधिकांस वर्सा दच्छिडी पश्चिमी मांसून से होती है मद्विदेश में जून से सेप्टमबर तक बरसा होती है सबसे कम बरसा भेंड में 55 cm मद्विदेश में सबसे कम बरसा कहा होती है भेंड में 55 cm वो सबसे अधिक बरसा होती है आपकी पचमडी में 199 cm याद रखना सबसे कम भेंड में वो सबसे जानदा पचमडी में मद्धविदेश में रितू संबंदी आंक्रे इकत्त करने वाली बैदसाला इन दोर में हैं याद रखना इसे भी मद्धविदेश में रितू संबंदी आंक्रे इकत्त करने वाली बैदसाला का आएं इन दोर में चिदेश में बिन्द छेत में अरब सागर एबं बंगाल की खाड़ी दोनों मानसूनों से बर्सा होती हैं कहां बिन्द छेत में सरवाद एक तामान गंजवासोदा विदीशा में 28 स्थमलोग साज सेंटीगेट मापा गया बड़वानी में इससे अधिक 48 स्थमलोग 9 डिगरी सेंटीगेट 1995 में रहा लेकिन अधिकारी प्रूप से गंजवासोदा का मानने मद्धिश में ओस्तनताब मानने 21 डिगरी सेंटीगेट सीतरितू में अधिक तमसूखा रहता है मद्धिश की जलबाई को ऊष्ण कटी बन दिये सवरूप बिदान करने के लिए प्रूप से गुजरने वाली करक रेखा 14 जिलों से गुजरती है मद्धिश के करक रेखा कितने जिलों से गुजरती है मद्धिश के 14 से कितने राज्यों से गुजरती है तो याद रखना आठ राज्यों से गुजरती है मद्द पर इसके जिलों की बात कर लेते हैं करक्रेका रतलाम से गुजरती ओज्जयन से आगल मालवा से राजगर से सेहोर से भोपाल से विदीसा से रायसें से सागर से दमोय से जवलपूर कटने उमरिया सहडोर ठीक है इन्हें याद रखिए जंगर अब बात करते हैं आगे जबकी दच्छिड परश्ची मानसून से प्राप्त होने वाली बर्सा इसे मानसूनी जलवाई का स्वरूप विदान करती है पिदेश में देनिक तथा बार्सिक तापांतर अधिक होता है या तापांतर मार्च में सरवादिक होता है फिदेश के उत्तरी भागों में तापमान अपेक्चा के अधिक है जबकि दश्चिण फूर्वी भाग में तापमान कम है सेप्टमबर अक्टूबर माहे में पढ़ने वाली गर्मी को फिदेश की दुतिये गर्मी रितू कहा जाते मद्विदेश में सीत रितू में लोटने बाले मानसून से होने वाली वार्षा को क्या कहते हैं मावट बर्ष 2015 की जून सेप्टमबर अहुदी में 804.3 mm बर्षा दर्च की गई थी जो सामान था उसक बर्षा से लगबग 21.64 पितिसत कम है बर्ष 2016 में कुल बर्षा 1027.6 mm दर्च की गई जो सामान उसक से लगबग 1.09 पितिसत अधिक है तो चलिए यह था आपना नौबा चेप्टर इसमें हम लोगोंने बात कर दी जलवायू रितू और बर्षा अहांगे बात करेंगे हम लोग उद्देव एवं ब्यापारों की बारे में ठीक है उद्देव ब्यापार देगे मत्विदेश की परिभेव छेले ठीक है हेलो दूस्तो तो चलिए हम लोगों बात कर रहे थे मत्विदेश सामान ग्यान के बारे में तो अभी तक हम लोग नौव चेप्टर इसमें नौवा चेप्टर था जिलवायू रितू इवं बर्षा याद रखिए जितने भी आपके लेक्चर खतम होते जा रहे हैं किस्ट सुची बनी हुई है उसी में डली हुए है इसमें उद्धियोग एबं व्यापार के बारे में बात करना है किर्सी फिधान बर्षा आधारित अर्थवे उस्था को विकास के उच्च इस्तर पर ले जाने के लिए उद्धोगिक उद्धोगी करन आवस्षक है उद्धोगिक विकास की दृष्टी से मद्धिपदेश देश में सातवी नंबर पर राज की आया में उद्धोगिक छेत का युगदान चोहदेव पिती सत है राज में जीडिपी में उद्धोग कास सा 39 अरतीस पिती सत है राज के सकल मूल में दूतीयक छेत का युगदान 2011 वारे की 27.9 पितीसत की तो ल्याम बढ़कर 14.15 में 24.15 में 23.85 पितीसत तो वर्स 2015 सूले की तो अनुमानों के अनुसार 23.63 याद रखिए यह आंकड़े विदलते रहते हैं तो अभी हम लोगों ने जो मत्यपिदेश सामन ग्यान मत्यपिदेश करेंट पेस पड़ा हुआ था उसी में सभी नए आकड़े दिये गए तो आप लोग जाकर देख सकते हैं ठीक है वो सभी मत्यपिदेश करेंट पेस 2019 वाले में मिल जाएंगे के लिए इस सूची में सभी पूरा करेंट पेस उसी में डला हुए आँगे बात करते हम लोग देवास जिले में नेमा वर उद्धोगिक छेत की स्थापना है तो 2013 में अंतिम सुईकिती पिदान की गई माइक्रो एंड स्मॉल इंटर्प्राइजिज क्लेस्टर डबलमेंट प्रोग्राम योजना अंतगत अधु सरुचना विकास हेतू इंदोर जिले में उद्धोगिक छेत ग्राम बेजेपुर में कलेस्टर विकास हेतू 2015 में ग्वालिय जिले में रेडी मेड गार्मेंट पार्ग गदईपुरा 2015 में सिपुरी जिले के उद्धोगिक छेत फूड कलेस्टर बड़ोदी में 2015 में तथा रतलाम के ग्राम कर्मदी में नमकीन एंड इलाइड कलेस्टर के विकास हेतू 2015 में सिध्धान्तिक मंजूरी पिदान की लिए वर्ष 2015 सूले में जराज के लबग 28,000 इस्थापित हद कर्गों में से 21,000 हद कर्गों हद करगे कारिसील रहें पिदिश में 2015 सूले में नवीन मुकमंत्री सो रोजगार आर्थी कल्याण योजगार में लगवग 1685 सिलपियों को रोजगार समर्थन उपलब्द कराए गया वर्ष 2016 में माय सेप्टमबर तक लगवग 1426 सिलपियों को रोजगार समर्थन जिया जा रहा है मद्यपिदेश हस्त सिल्फ विकास निगम की स्थापना मद्यपिदेश लगू उद्धोग निगम की साहर कंपडी के रूम में 1981 में की गई थी किस की? मद्यपिदेश हस्त सिल्फ विकास निगम की स्थापना कब 1981 में ठीक है उनिस्सो निन्यार्वे में राज जिस आसन द्वारन नेगम को हद करगा विकास समंदी कार सौपने के फल स्वरूप अब नेगम का नाम मद्पिदेश हस्त सिल्प एबं हद करगा विकास नेगम हो गया है वर्तमान में लगवग चबालीस जिलों में रेसम उद्वोगों की गत्ती विधिया संचाले थे अभी जो नए सर्विक्षण आंकड़े आये हुए थे उनमें जाकर देख लें ठीक है क्योंकि जे सर्विक्षण आंकड़े हर साल आती रहते हैं तो बदलती रहते हैं मुक मंत्री सोरोजगार योजना योजना का उद्विक्ष विभेंद जिलों में समाज की सभी वर्वों के लिए स्वयम का उद्व इस्थापित करने है तो बैंग बैंकों के माध्यम से रेड़ उपलवद कराना है इस योजना के इंतगत फरी योजना लागत पर BPL, अनसूचित जन जाती, अन पिछड़ा बर्ग, क्रीम लियर को छोड़कर, महला, अल्पसंकेप, निसक्त जन, ये तो 30,30, अधिक्तम 2,00,00 रुपे अनुदान रासी पात ता हुए 2016 में इस योजना के अंतगत 12,01,00,000,00,000,000,000 का अनुदान विदरन कीए जाने का लक्ष रखा गया था केंदरी बिद्देवं सुचना कसरण मंत्री अरुन जिटली थी थे तो ठीक है, 30 मई 2015 को होसंगावाद में नमीट बैंक नोट चागज लाइन की उत्पादन के लिए SPM की नई पल्क लाइन यूनिट शुभारम किया है, इसे याद रखना है, बहुत ही मद्ध को है, क्योंकि कई बार कुछा चाच को, सेकॉर्टी पेपर मिल का है, होसंगावाद, गिलोबल इन्वेस्टर सम्मिट 2014 में, कुल 6.89 लाग करोर निविस के पिस्ताव आए, इसे याद रखने की कोई जरूर से, गिलोबल इन्वेस्टर सम्मिट 2016 का आए जन, 16 एक्टूबर 2016 को इंदोर में किया गया, जिसमें 42 देशों के 3,000 से यदे बिदेशी कितिने दियों ने भागी लिया, गिलोबल इन्वेस्टर सम्मिट के दौरान 5,62 करोर के 2,630 निवेस के पिस्ताव पर पूरे हो सकें, इसके लिए इन्वेस्टर सम्मिट एक फैसलिटेशन एंड आप्रूबल मॉनिटरिंग सिस्टम प्यारम हो रहा है, IT कंपणी TCS के बाद IT छेत की ही दिगज कंपणी इन्वेस्टर इन्वेस्टर में अब तक के सबसे आदुनिट केमपस की आदार सिला 23 फरवरी 2014 को रखी थी, मद्ध्ध्ध्ध्ध की पिथम उद्धोग एक नीती याद रखना है, मद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् में क्यास पर आधारित और वरक कारखाना इस्ताबित किया गया मेग नैनी के तहट मत्पिदेश राज और देव नगम द्वारन चलाए जा रहे दस एमपोरियम तिरमसा भोपाल इंदौर जवलपुर ग्वालियर रीबा उज्जेन चार स्थान रायपूर भिलाई दिल्ली ए बहार हैं ठी आंगे बात करते हैं मद्विदेश का एक मद्विदेश का एक मात चाता उद्व महू में हैं कहाँ हैं महू मैं एकमात डीजल इंजन कार खाना, हुद्धिव इन्दौर में हेरे तरासने का क्यान, आपका जबलपूर में कदेश का पित्थम रतन परीशकरन केंद जबलपूर में कील बातार बनाने का कार खाना, आपका विदीशा में मद्धिदेश में तक्नीकी फरीशर गुनाजले के राध्धोगड में इस्थापित किया गया मद्धिदेश में उद्धोगई की पिक्रिया को तीब गती फिदान करने के लिए एकल खिड की फिडाली योजना प्यारम की गई आटो उद्धो योगों को बड़ावा देने के लिए इंदोर के पास भारस सरकार की योजना के इंदर आटो क्लस्टर की स्थापना तेहतर दिसमलाव 29 करोड रुपे से कारम की गई थी आटो मुबाइल के लिए भारस तरकार की इंदर्स्टियल इंफ्रेस्ट्रेक्चर अपगेडेशन योजना के अंतवर पीथम पूर जेलाधार में विसेश क्लस्टर बनाए कि जाएगा रांगे पात करते हैं दिल्डी मुंबई उद्धो के कोरीडोर में पिदेश के दस जिले सामिल हैं कौन को से नीमत मंदसौन रतलाम जावगा धार इंदर्स देवास और जैन साजापूर राजगर को सामिल किया गया साजापूर जिले में स्थित मक्सी में बनस्पती तेल की काई लगाईगी हैं मनवार एधार में नीजी इसपास सयंद की योजनापन नी है निर्यातो नम्युक चमड़ा एकाई टाटा द्वारा देवास में लगाईगी ट्रांसफार्मर कारखाना सेउट छेट में उन्नीस सो चेटर से जवलपूर में कार गया थे उमरिया में लाहाख का सास की ये कारखाना है ग्वालियर में दिया शलाई कारखाना एटार्सी में चिप पार्टिकल बोर्ड सिलीपर रेलवे सिलीपर बुद्री में बनाए जाती है ठीक चंदेरी आपका महेसर एवं बुर्षान पूर कौनगों से चंदेरी महेसर बुर्षान पूर साडियों के लिए पिसिद है धाती मूर्ती उद्यों में होसंगाबाद में होता है धातु मूर्ती उद्यों होसंगाबाद कमपेश्ड ओरीजिन औरीजिन एंड डिसाल्ड डिसाल्ड एस सिटीलीन उद्यों इंदोर में है एस्विश्टस सिमेंट फेक्टरी केमूर में है इंदोर के पास auto cluster complex की स्थापना की गई गोविंद पुरा और दोग एक्षित भोपाल में इंजीनिर क्लेक्षित प्रिस्थावित थे देवास देवास में पानी की समस्या को दूर करने के लिए देश की पिथम V.O.T. आधारित जल पिदाय योजना निजी छित के सहयुक से लगाई जा रही है राज सरकार द्वारां ग्वालियर मुरेना लिंक रोड पर अटल विहारी वाच्परी राष्टिय सूचना पुरोद्दुगी संस्थान के समीब आईटी पार्क स्थापित किया गया 2012 में खरगोन में नीम खली सैंद का सुवारम किया गया भारत ओमान रिफाइनरी लिमिटेड तथां V.P.C.L. द्वारां सागर जली के आगा सौद पीना तहसीर में 6 मिलियन टन चमता के 30 सोदा कारखाने की स्थापना का मार्ग फिसर्ष्ट हुआ जिसने इसमें 2011 से उत्पादन फ्यारम हुआ है आगे बात करते हैं पिदेश में निवेश की सुवदा से 231 अधी सूचित उद्दूगिक चित उननीस विकास केंद चार अधी सूचित विसिसालतिक चित बाराय उत्पाद विसिष्ट उद्दूगिक पायव इस्तावित ने ठीक आगे बात करते हैं केंद सरकाद द्वारा सुईकित मद्दित पिदेश के उद्दूगिक केंदों की बात करें केंद सरकारद द्वारा भारत में विक्सित किये जाने वाले 19 उद्धोगिक विकास के अंदों में से पीथमपूर धार मद्धिदेश में इसे उद्धोग औस्थी वर वाहन के संकूल के रूम में विक्सित किया जाएगा पीथमपूर धार में मद्धिदेश का पहला सेज यूनिक केम कंपनी विक्सित कर रही है पीथमपूर में ओटू टेस्टिंग से इंटर विक्सित होगा पीथमपूर धार में धार को भारत का डेट्राइट कहा जाता है क्योंकि यहां अनेक कार निर्माण उद्धियोग लगे हुए विजय कुमार इंटरनेशनल पीथमपूर धार में हीरा फरिषकन का राजी का सबसे बड़ा कार खाना है मद्धियोग पीथमपूर में इस्थाबित किया गया ठीक पीथेश का पहला पीथेश का पहला निर्या सम्मधन पार्ट आपका पीथमपूर में अवस्ति थे मद्धियोग पीथेश का एक मात 1962 में पिपलानी भोपाल तथा नेशनल नियूज प्रेंट एंड पेपर मिल 1956 में नैपानगर में इस्थापित किया गया था राज का एक मात गड़ी निर्मार कारखना बैतूल देखी चुके थे हम लोग बैतूल में सेंटर फोर एडवांस टेकनोलोजी सेंटर केट इंदोर में इस्थित आडविक अनुसंधान केंद है यह लेजर उत्पादन का एसिया का पहला और दुनिया का तीसरा केंद है यह याद रखिये लेजर उत्पादन होता है यह का एसिया का पहला और दुनिया का तीसरा कें काश्टिक सोड़ा के तीन फिर्मों को पाधन केंदे हैं हमलाई नांगदा और नेपानगर ठीक आंगे बात करते हैं राज की दो सरकारी चीनी मिलें वरलाई देवास में और केलारस मुरेना में पोस्ट एंट टेलीग्राफ वर्क्स ओप आपका जवलपुर में जहां टेलीफॉन और टेलीग्राफिक उपकरन बनाए जाते हैं डीजल इंजन बनाने का करखान आपका इंदोर में हैं राज में रक्षा उत्पादन की छे फ्रेक्ट्री हैं जिनमें से चार केले जवलपुर में हैं मद्विदेश में सबसे कम उद्धोगे केंद हैं पन्ना जिले में अब रेल पार्क इंदोर में बनाए गया विजेगर नगर गुना में नेशनल फर्टिलाइजर कारखाने का निर्माड इटली एवं अमेरिका के सहिक से किया गया एयर कार्गो कॉंप्लेक्स की स्थापना इंदोर में की गई राज में ब्यापार केंद की स्थापना भोपाल में की गई बद्पतेश की पिथम उद्दोगी स्वास्त प्योक साल आए इंदोर में स्थापित की गई इंडो जर्मन टूल की स्थापना इंदोर में की गई आपकी याद रगना है आगे देखते हैं केंद सरकार ने इलक्टोनिक टेस्टिंग भाव विकास केंद इस्थापणा इसकी इंदोर में की है वो रहानपुर जिलाब फावरलूम ओद्देव के लिए विसिद्द है जलेटिन बनाने का कार खान आपका जवलपूर में है इंसुलेटिंग बनाने का कार खान आपका देवास में खेरवा जाती कि द्वारा कथ्था बनाने का कार विसेशता पूरवी मद्धिदेश में किया जाता है खेरव्यक्ष की लखड़ी से कथ्था बनाने का कार खाना सिवपुरी और वानपुर मोरेना में कच्छे लाग से सीड लाग तथा सेलाग बनाने का कालखाना सास की ये कालखाना है उमरिया में मद्ध पिदेश में पूझी निविस बढ़ाने के और उद्धोग पतियों को रिजाने के लिए पिदेश सरकार ने नई उद्धोग एक संबर धन नीती 2014 का अनुमोधन 30 सेप्टमबर 2014 को मुख मंत्री सिवराज सिंग चोहान की अध्यक्षता में हुई थी ठीक है उस समय सिवराज सिवराज थी ठीक है याद रखिए ततकालीम सिवराज मुख मंत्री भारत का पहला निजी प्वं शिष्टम के सहें। सिवरा खान को मेसलिकि आपके हैं मद्धपिड़ेश में पित्वन वद्द्ध्यू मेरी मंME मिधा देभ गदी को समस डेंडव जावर खैशली में 1935 में पित्वम सूति मिल की बात करें तो और पुरानपुर 1906 में पित्वमु सेमन्ट आगे बात करते हैं लोग मद्धिपदेश में उद्धोगों का बर्गी करने ठीक है खने संपदा पर आधारित उद्धियों इसकी स्थापना हुई थी 1960 में बेटिस के सहयोग से हुई थी कईवार पूंचा जा चुपा है किस के सहयोग से लगाया था है बेटिस के सहयोग से इसमें जनरेटर, केपिसीटर, ट्रांसफोर्म और स्विच गेर आधी उद्धियों बनाए जाते हैं बात करते हैं लोग बनों पर आधारे तुद्धियों मद्धिश के बनों पर आधारे तुद्धियों देखते हैं तो इसमें आपका नेशनल निउज पैंटेंड पेपर मिल नैपनंगर बुर्हानपुर में भारत का पिथम कालखाना कागज कालखाना आए जिसकी इस्थापना 1948-49 में इस्थापना की गई नायर फ्रेस सेडंडी केट लेमिटिट के नाम से हुई थी और 1949 में राज सरकाद द्वरा अधिक्यत की गई है और पिथम उत्पादन कंपणी ने 1956 में किया 1956 में से कंपणी केंद सरकार की अधिन होगी यह पिथम भारतिय नियूज पेंट निर्माड कंपणी है सेकॉर्टी पेपर मिल यह संगाबाद में इसकी इस्थापना आपकी उननी सो सरसट में की है तोरे ओरियंटल पेपर मिल हम लाइस एडूल में यह निजी छेत का कर रखाना है इसमें पोस्तक चापने का कागाज बनता है आंगी बात करते हैं हम लोग बैंक नोट फेस दिवास 1975 की स्थापना हुई थी यहाँ पर पांच या उससे अधिक मूल की नोट चापे जाती है महीन का अगर टिसू पेपर बनाने का कार खाना आपका इंदोर में है विडी उद्धो की प्रमुक्त केंदे हैं जबलपूर हो सागया लकडी चीने का कार खाना आपका जबलपूर में है खेर की लकडी से कथा बनाने का कार खाना सिवकुडी में और बानपूर मुरेना में दियासलाई के डिब्बे बनाने कारखना आपका ग्वालिर में है, चिप ऑप्टिकल बोर बनाने कारखना आपका उमर्गिया में है, ठीक, याद रुकिए, अब बाग कर लेते हैं किरसी पराधारित उद्देव हैं, तो इसमें सूती कपड़ा उद्देव, कपड़ा के उद और अदिद्दिईर विशेशि से इंदर इसके बाद ऑजयन ग्वालियर, गुर्हानपूर खंधबात है, किंतिदी मरेशे से कपड़ा बनाने का उद्दिव, नांगदा इंदवालियर ओजयन दिवास में, किंतिम रेशा बनाने का उद्दिव, आपकर नांगदा ग्रस सीम फैक्टरी में उनी कपड़ी बनाने की इन दौर में दो कारखाने हैं फिर बात करते हैं चीनी उद्धियों कौन सा चीनी उद्धियों सबसे बड़ा चीनी कारखान आपका बढ़लाई में है केलारस मुरेना डबरा इभोपाद सुगर मिल सेवर में डबरा सुगर मिल्स डबरा अग्वालियर में है डबरा तहसील है ग्वालियर टीर यही है जीवाजी सुगर कंपनी लिमिटर यह आपका दलोदा बंदसोर में सेट गोविंदर राम सुगर मिल्स महीत पूर रोड उज्जन में जाबर सुगर मिल्स इंचावरा मेह रतलाम में तिया है फिर बात करते हैं लोग अन्य किर्सी यादा रखते उद्देवों की बात करते हैं तो इसमें आपके सामल होगा कीट ना सकत सैंद ये बीना सागर में जीवानों खद सैंद ये बोबाल में वाइल एंड पसु आहाद सैंद आपका मुरे ना में राज का सबसे बड़ा यह एंती के पिछे बावई होसंगाबाद में डेरी फार्म बावई होसंगाबाद में ही फिर आपका किसी आदारित उद्देवों के लिए छिदवाड़ा ज लेकि खजूरी ततां पंडूर्ना चित्विसिद्य हद करगा उद्देव हद करगा उद्देव परमपरा आओगत एबं कलात्मक वस्तों के उत्पादन के लिए कि साथ साथ पिदेश के बुनकरों को रोजगार उपलब्द कराता है रेसम उद्देव की बात करने तो किर् परिफ चिलों में रेसम उद्दोग गतिविदी असन चालेते हैं चलिए बात करते हैं लोग मद्द्देश में उद्दोगिक विकास संस्था हैं मद्द्देश में उद्दोगिक विकास संस्था हैं यह संस्था हैं आपकी यह मुख्याल है और यह कार है तो वित्त निगा इन दौर में 1955 में इसकी स्था पना हुई थी अभी MPPSC में आपका पूंचा गया था ठीज इन दौर में 1955 में निजी एवं सहकारी चेत के उद्योंगों को पित्तिय मदद देना इसका तुर्मुक कार है फिर लगू उद्यों निगम इबोपाल में आपका 1961 में इसकी स्था पन या जास अधी एवं ग्राम उद्योंग बोड इबोपाल में मर्याध़ी उद्योंगों को भड़ावा देना उद्योंग ईिक स्था भ्यावपाल में 1965 में बड़े तथा मध्यम सहाणी के उद्योंगोंगों वित्तिय तक्नीकी मदद उपलकत कराना अधा राज्य उद्यों उनिगम भोपाल में 1969 में सरकारी एवं सयुक्त छेत के उद्धेवों को मदद करना वस्त उद्धेव उनिगम इन्दो और 1970 में मुख कारे सासन के दिन सूती वस्त कपड़ा मिलों का संचालन करना हरस्त सिल्फ मंदल भोपाल में 1972 में हरस्त सिल्फ उद्धेव को बढ़ावा देने के लिए तुर मित्तिय मदद करना हैंड लूम संचाला ने लाएंड भोपाल में 1976 में हैंड लूम तथा फाबर लूम उद्देवों के लिए पूंजी उपलाद करा हैं निर्यात निगम 1977 में भोपाल चोटे इसतर के उद्देवों के उत्पादन के निर्यात की विवस्ता करना हर्ष्ट सिल्प विविकास निगम भोपाल में माइनिंग कॉर्पूरेशन भोपाल में वहुमूल खनेजों की खोज खुदाईवाब व्यापार की विवस्ता करना Agro Industries Corporation गोपाल में किरसी पर आधारी उद्धोंग के विकास में सहायता करना इसका प्रमुकार है जिला उद्धे उप्यंत पिदेख जिले में है उद्धोंगों को वित्तिय सहायता है उनकच्चा माल उपलब्द कराना इसका प्रमुक कार है ठीक है याद रखना है अब बात करते हैं लोग विशिस आर्थिक छित्तों की SEZ का प्रिकार विकास करता एजेंसी का नाम बपता फिस्तावित इस्थल मल्टी प्रोडक्ट सेज यह आपका उद्धोगे केंद विकास निगम इंदोर में जिलाधार में फिस्तावित अब बिकास करता एजेंसी का नाम और पता उद्धोगे केंद विकास निगम इंदोर है इस्थल आइटी पार्क उद्धोगे केंद विकास निगम इंदोर यह ए प्रिस्तावित इंदोर मल्टी को रोटक्ट सेज उद्धोगे केंद विकास निगम ग्वालियर एक जिला ग्वालियर में आइटी इस इजड इंदोर में मेडी केप्स लिमिटेड इंदोर में जिला इंदोर इस जिला इंदोर में पिस्तावी थे प्रोटेक्ट स्पेसिफिक एलुमिनियम इस इजड सीधी मेसरज हिंडाल को इंडर्श्ट्री लिमिटेड मुंबई इस सीधी जिला में पिस्तावी थे मिनरल एंड मिनलल बेश्ट वोकी विकास निगम जबलपूर हरगड जिला जबलपूर में ठीक है सरकार राज सरकार के सार्वीजने कोक्रम है और दोगों के का नाम इस्थापना उत्पादन ठीक है रतलाम एलकोहल फिलांट एन कारवन डाय ओक्साइड इंडरस्ट्रीज रतलाम में 1963-64 इस्प्रेट एलकोहल तरह कारवन डाय ओक्साइड ग्वालियर लेदर फेक्ट्री एंड टैनरी 1998 जूते तंबू तरबाल उत्पादन होता है ग्वालियर फोटीज ग्वालियर यह चीनी मिट्टी के बरतन बनते हैं कलेंडरिंग फिलांट उजन इंडर में देवास एलेक्टिकल्स देवास में यहां ऊस्मा रोधी उपकरण बनाई जाते हैं वुर्स एंड इंडर इंडर्श्ट्री आपका इंडर में खेल सामगरी यहां मिलती है उत्पादन होता है किरसी उपकरण फेक्ट्री खंडवा में पंप एवं पंपिंग यहां बनाई जाते हैं मैटल वक्स विदीशा में जी आई कटिली तार तार की किलें यहां बनाई जाते हैं साइकल उद्देव कुना में साइकल एवं उप साधन हैं फरनीचर वक्स जबलपुर फरनीचर वोपाल उद्दो वोपाल में फरनीचर फिर आपके मद्पिदेश फस्त निगम द्वारा इस्थापित उद्देवों की बात करें तो सनावद कताई मिल सनावद में 1963-64 में स्थापित हुई सूती दागा से मद्पिदेश में केंदराज के सहयुक्त उपकरम की बात करें तो अलेक्टिकल्स लिमिटेड बोपाल विद्धुत यंद्ध सेयंद गोसलपूर जबलपूर लेंप्स लिमिटेड यह आपका विदीशा गिलाय केंप इंडस्टी लिमिटेड है यह है आपके केंद और राज्य की सहयुक्तन बात करते हैं मद्पिदेश में केंद सरकार के सार्विजने कुप करनों उपकरमों के बारे में मद्पिदेश में हैं और केंद सरकार ने यह लगाई हुए है ठीक तो पितिश्ठान संचार मंतरालाई के अंतरगत गवर्मेंट पोस्टल एंड गवर्मेंट पोस्ट एंड टेलीग्राफ बर्क्सोप जबलपुर इसकी स्थापना भी उननीस सो तैंतारीश चवालीश में टेलीपॉन एविन टेलीग्राफ उपकरेंड यहां उत्पादन होते हैं फिर बात करते हैं रक्षा मंतराले के अंतरगत तो आपकी यह जेख het कि यह सामकुरी यहां बना जाती है कि गन केरिज केरिज्व एक्टरी जबलपूर में उननी तो त्यफसे चवालीश में स्थी स्थापना हुई यह ूजिया सामकुरी यहां बना दीता हैं ए फीएकल Factor ए जबलपूर में 1955 में रक्षा येकले भारी वियुशायक बहान यहां बनाई क गुद्र करते हैं तुरह गवर्मेंट आरडिनांस फैक्टरी एटार्जि उन्नीसो त्यातारीश चबाली येधि सामग्री यहां बनाई जाती है गेधियरे आर्ण्टनी जवलपुर्ण कच्छा लोहा यहां बना जाला ठीक है फिर बात करते हैं हम लोग वित्य मंत्रालाई के अंतरगत जोद्यूप लगी हूं उन्हें देख लिते हैं सिकोर्टी पेपर मिल होसंगाबाद नोट छापने का कार खाना यहां करेंसी पेंटिंग पेस देवास में उन्नीस सो तैंतालीस चवालीस में काग जी मुद्रा यहां बनती है एलकुल लॉइड फैक्टरी नीमच रेल मंत्राले के अधिन है उन्नीस सो पचत्तर चैत्तर अंस परिस्कित कोडीन और नालकोटीन र नालकोटीन परिस्कित कोड़ेंट बात करते हैं खनर मंत्राले के अंतरगत जो उद्द्योग लगी हुए नौर्द नादरन कोल फील्ड स्लेमिटर सेंगरौली सीदी कोईला चित हिंदुस्तान कॉपर प्रोजेक्ट मलाजगन बालागार तामा वेस्टरन कोल फील्ड राष्टिय कपड़ा उद्द्योग नेगम के अंतरगत दी न्यू भुपाल टेक्स्टाइल लिमिटेड भुपाल 1929 सूती कपड़ा एवं सूत हीरा मिल्स लिमिटेड उज्जे 1934 मैंदी सूती कपड़ा एवं सूत साथेशी कोटन एंड फिलोर मिल्स लिमिटेड एंदौ 1929 में सूती कपड़ा एवं सूत इंदौर मालवा यूनाइटेड मिल्स लिमिटेड एंदौर में 1978 में सूती कपड़ा एवं सूत कल्याड मल मिल्स लिमिटेड एंदौर 1934 मैं सूती कपड़ा एवं सूत बुर्भानपुर ताप्ती मिल्स लिमिटेड बर्भानपुर 1907 में सूती कपड़ा येवं सूत भारतिय खाद निगम के अंतरगत कौटन सीर सालवेंट एक्स टेक्सन पिलांट उज्जन में 1963-64 कपास बीज येवं मुंपली का तेल आँगे बात करते हैं ये आपके किसी उद्दोग विकास निगम द्वारा इस्ता पे तुद्दे हुएं एक आईया हैं आपकी उत्वादित बस्तु हैं कीट ना सक सेयंद आपका बीना में यहां PSC, DDT, मेलाथिन एवं काल बोरिल उत्वादित होती हैं जीवान उखाते सयंद ये बोपाल में राईयो भीयम कल्चर ये जो टू वेक्टर उत्वादन होता है वायल एवं पसु आहर सयंद हो रहना में सरसो तेल एवं पसु आहर यहां वोशन आहर सयंद धार में वोशन आया फ्रे फल समर्द ने काई बोपाल में जैम, जैली, केचप, फे पदार यहां बनते हैं यह अंतिकरत किरसी पिच्छे बावी में है आपका प्रमाडित वीज रेसम उद्ध्यों है फ्रे आपका एग्रो इंडस्ट्रीच कॉंप्लेक्स एवं निर्माडे काई यहां 28 वायो सैंत ड्रम सोलर कोकर अन्न भंडारन कोठरियां ट्रेक्टर एवं वेल चरित किरसी उकर वेल गाडियां टेलर टेंकर वहां बना जाते हैं डेरी फार्म बावई में दोगुद उत्पादन होता है यह अब बात करते हैं लोग मद्विदेश के अन उद्ध्यों की बारे में यह नाम है उनके इस सहर है सूती कप्रा उद्ध्यों यह आपका इंदौर वज्यन ग्व वालियर में खेंपाई यह यह आन ऐस देवास में आपका सेंधे टिक सियान यह उझयन में सोडी यह यह देवास में फायर विक्क्रम फैक्टरी अजबलपुर इस कट्नी में जूट मिल्स राज्यगर में हैं सिमिट फ्यक्टरी इस बाईपुर सत्ना केमूर जामुल, शिल साजापुर में कीटनासक दवाईं नांगदा कुमहारी में ठिर आगे बात करते हैं विस्कुट फेक्टरी आपकी वालियर में स्टील कास्टिंग फांडरी देवास कुमहारी बांगरोग वालियर विलाई इंदोर उज्जेन रिलोड रोलिंग मिल्स मंदोर साजापूर, टेक्स्टाइल मसीनरी वालियर में, विद्व चालीद पंप देवास में, फरे सेमेंट उद्द्यो इस्थापनावर्ण, वानमोर केम फेक्टरी ये 1922 में, केमूर फेक्टरी 1923 में, सतना सेमेंट वक्स 1969 में, मेहर फेक्टरी 1923 में, नीमच फेक्टरी 1981 में, सेयुक्त उपकरम की बात करें, तो एमपी एग्रो मुरारजी फेट्रिलाइजर इस लिमिटेड एटार सी जिलाब वसंगाल, दानिदार मिस्टरित खादिश में, वाईल एवं पसु आहर सेंद मुरेना में, सरसो तेल एवं पसु आहर यां ब अधायत यहां उत्वादित होते हैं, इस्टरा बोर्ड मिल साजापुर, इस्टरा बोर्ड यहां, पंजीरी सायंत क्वालियर, जवलपुर भोपाल, पूर्शन आहर है, टीप, पिरमुख कॉंपलेक्सों की बात कर लेते हैं, पिरमुख कॉंपलेक्स, चमडा कॉंपलेक्स देवास में, stainless steel इसागर में, electronics complex indoor, do confirm, textile complex ready matte complex indoor, पर्दिसीपरा फार्मा पार्क, एक बेड़वा दार में, टि याद रखने हैं आपको एक बार दूर याद रखी एक बार बार देख लीजे, demande complex, आप कहाँ है, देवास stainless steel, सागर electronic complex, indoor एक ग्रोड टेक्स्टाइल कॉंप्लेक्स शेदवाड़ा रेडिमेट कॉंप्लेक्स इन दौर फार्मा पार्क बेटमा धार्मे ठीक है तो यह था हमारा दस्वा चेप्टर खनेच दस्वा चेप्टर था अपका उद्देव एवं व्यापार ठीक आंगे देखनेंगे हम नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे मद्द्देश सामानियान के बारे में तो इसमें हम लोगों ने दस्वा चेप्टर खतम किये था और देव और व्यापार देखे थे मद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् रहें मद्विदेश सम्मदीत वह मद्विदेश सामान ग्यान के नाम की फिलेलिस्ट सूची में डले हुए ठीक याद रखना कि राजी का पहला ताब विद्धुत केंद नैपा नगर बुरहान पुरिष्टित चाननी ताब विद्धुत केंद 1903 और पहला जल विद्धुत केंद चंबल नदी पर अवस्थित गांधी सागर विद्धुत केंद 1961 में क्या राज का पहला विद्धुत केंद नैपा नगर वुरहान पुर में इस्थित चाननी ताब विद्धुत केंद 1903 में और जल बिद्धुत केंद चम्बल नदी पर अवस्थित गांधी सागर बिद्धुत केंद 1961 में इस्थापित हुए राज के नंगरों का सत पितीसाद हो गाओं का 97 दिसमलों एक पितीसाद बिद्धुती करण हो चुका है राज में सरपितम विद्धुत का अतपादन गौलीर में सन 1905 में 240 के भी किष्टीम टर्वाइन से हुआ था याद रखना है यसी दस दिसमबर 1948 को विद्धुत पिदाय अधिनियम पिदेश में लागू किया गया आँगे बात करते हैं एक दिसंबर 1955 को विद्धूत मंडल का गठन किया गया विद्धूत मंडल का मुख्याला है आपका जबलपुर में सक्ति भवन याद रखना है विद्धूत मंडल का इस्थापना कभी एक दिसंबर 1950 को और इसका मुख्याला कहा है जबलपुर में सक्ति भवन में राज ग्रामीर विद्धुत विद्धुती करन निगम की स्थापना 1960 में की गई इसका मुख्याला है भोपाल में फिदेश में उजा सरोतों के विकास के उद्धिस से सन 1982 में मद्धिदेश उजा विकास निगम की स्थापना की गई बिद्धु चेत्मे प्रभावी प्यबंदन के लिए मद्ग धेस राज बिद्धुत मंदल के विएस वरूफ का पुनर्गठन किया गया लाज वित्रन फेक्टु कंपनिय अदिनियम 1956 के तैत मद्पदेश राज विद्धुत मंडल के पिती उत्तरदाई हैं मद्पदेश राज जी की कुल विद्धुत उत्पादन का दस पिती सत उत्पाद करता है पांचों कंपनियों कंपनियां एक जून 2005 से पूर्टा सासी हो गई विद्धुत मंडल विद्धुत कंपनियों दत्था उभोकताओं के हितों कि सरक्षण विद्धुत चेत में राजसरकार के कारिनीती निर्धारन तक सीमित करने तथा विद्धुत दरों के निर्धारन एवं निर्मित कारियों के लिए राज विद्धुत नियामक आयू को व इसासनेक अकादमी भोपाल देवी एहल लियावाई विस्विध्याले इंदौर डॉक्टर बाबा साफ अम्बेडकर सामाजिक विग्यान सच्थान महुमें सरवादिक बिद्धोतिक्यत ग्राम ग्राम बाले जिले हैं सिहोर इंदौर खंडवा फावर टेडिंग पावर टेडिंग कंपनी का नाम 10 अफरेल 2012 को फरीविर्थित करके MP पावर मैनेजमेंट कंपनी लिमिट्रिट कर दिया गया मद्धिस राज बिद्धोत मंडल का पावर मैनेजमेंट कंपनी ने 26 अपरेल 2012 को विले कर दिया गया अब यह मंडल अस्तित्व में नहीं रहा ठीक है फरवरी 2017 तक राज में कुल विद्धुत उत्पादन शम्ता 17,515 मेगाबाट थी जनवरी 2017 की स्तिति में प्रदेश में कुल 64 आ विद्धुति कित हैं जिनमें से 42 गाओं की विद्धुति करण याद रखिए हम लोगों ने अभी जो करेंट अफेस देखा था 2019 का उसमें सभी नए आकड़े आई हुए तो उन्हें जाकर देख सकते हैं ठीक है आप लोग आँगे बात करते हम लोग दीन दयाल उपाद्याय ग्राम जियोती योजना किंद्गत 30 साथ 2015 को पिदेश के 59 जिलों हित्यू अठाइस सो 65 करोर फिल लागत की 50 से होजनाओं को सुईकिती दी गई IEC लिमेट्रस से फिराप्त हुई है याद रखना आप बावन जिले हो गया लेकर ठीक है 2020 की बात कर रहा हूँ 2020 में बावन जिले है राज जिसासन की संक्लाबना उन्सार अटल जियोती अभ्यान के अंतरगत दी कालीन विद्धुत की परियापत उपलब दता एवं विक्सित अधो सरोचना की आधार पर संपूर्ट फिदेश में गैर क्रिसिव भोगताओं को 24 गंटे क्रिसिव भोगताओं को गुडबत्ता पून 10 गंटे नेमित विद्धुत पिदान 2013 से पारम की गई वर्ष 2017 में राजसासन द्वारा विद्धुचित में तीन नमीन ये उजना परम की गई फिदेश को आई स्थाई क्रिसी पंप कनेक्षन मोगत बनाने है तू स्थाई क्रिसी पंप कनेक्षन दूसरा स्मार्ट मीटर लगाने की उजना तीसरा वित्रन ट्रांस फार्मों को फिलोर रेट कम करने की योजना, उर्जा सरक्षन एबं बिजली की बचतेतु उजाला योजना के अंतलत, 30 अपरेल 2016 को 9 वाट छमता के LED बल्ब का वितरन प्यारम किया गया, फिदेश में दिसम्बर 2016 के अंध तक 1 करोड से अधिक LED बल्ब का वितरन किया गया, फिदेश के आदिवासी, छात्रावासों, समुदायक स्वास्त के अंधों, जिलों, से एक छडिक संस्थाओं इत्यादी में निलभात रूप से फिदाय हेतु सोलर फोटो वाल्टिक फावर पिलांट की स्थापना की गई, वर्स 2019 से दिसम्बर 2016 तक 56,015.6 किलोवाट छमता की से इस्थाफित की गई, फिदेश के स्थुदूर गिरामीड शेत्रों में सोलर फोटो वाल्टिक स्थीट लाइट तथा हॉम लाइट के माद्यम से फिकास विवस्था उपलब्त कराई गई, वर्स 2015 से दिसम्बर 2016 तक 37,225 इस्थीट लाइट एवं 13,225 हॉम लाइट सैंत इस्थाफित किये जा चुके हैं, सोलर फंप का एक्रम किते हैं 2013 से दिसम्बर 2016 तक 3082 सोलर फंप इस्थाफित किये गए, यह नए यहां गड़ी आ गए उसी में, करेंट पियस में देख लिए ना, ठीक हॉर मित इसकल डवलम्मेंट का एक्रम, आई टी आई डिप्लोमा या डिप्लोमा उत्कीन चाथ चात्राओं उसको, सौर उर्जा से संबन्दे तेवं संचालन रख रखाओ हितु राष्टिये, सौर उर्जा संस्थान भारत सरकार द्वाना तीन माहे का निसुल्ग, अब आस ही है, फिसीक्षन कारकरम वर्ष 2015-16 में प्यारम किया गया है। इन फिसीक्षी चाथ चात्राओं के लिए पिदेश में इस्थापिस सौर पावर प्लांट रोजगार हितु फ्यास किया जा रहा है। अब तक 2336-14 का फिलेशमेंट कराए गया है। 2045 से दिसंबर 2016 तक वायुमास आधारित कुल 45.336 मेगावाट चमता के सैंत इस्थापित किया जा चुके है। पिदेश में देश का सबसे बड़ा 130 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट नीमच में इस्थापित किया गया। 2014 से फ्यारम है। वित्तियवस 2015-16 में कुल विद्धुत पिदाय 64149 मिलियन यूनिट किया गया। जिसमें इंद्रा सागर फरियोजना ने 1940 मिलियन यूनिट स्रादार सरोबर फरियोजना ने 1194 मिलियन यूनिट का उत्पादन किया है। मद्धिपदेश बिद्धुत उत्पादन कंपीनी द्वारा कुल बिद्धुत पिदाय 18960 मिलियन यूनिट है। 4000 मेगावाट लगवक 4960 का सासन उर्जा फ्रोजेक्ट सीधी में पिस्तावित है। बीना में भेल दुआर भारत के फित्भाहाय वॉल्टिट ट्राश्फर्मर इस्थापिद किया गया। मध्यस जल्बिद्धुत और दिजी छेत की दो कुछतों पी गई हैं कौन-कौन से जल्ब उध्धुत महेसो जल्ब उध्धुत पर और पैंच ताब उध्धुत पर ही हो जना ठीक है मद्धपदेश में ग्वालियर इंदो और नीमत जिले में गैस और डीजल से संचालित विद्धुत केंदों की स्थापना हो रही है विद्ध्यांचल वेडन सेंगरॉली राज का सबसे बड़ा ताप विद्धुत केंद है यह एंटीफीसी द्वारा संचालित है वेडन सेंगरॉली को फिदेश की उर्जा राध्धानी कहा जाता है चांदनी ता विद्धुत केंद कागज मिल नेपानगर के अलावा नेवार चेत को बिजलियापूर्ती भीक की जाती है पिदेश में सरवाधी कूर्जा कपत का फिती सत क्रमसा उद्धियों किर्सी और घरेलियों कारेम है पिदेश में हाइड्रेल जल पंप सबसे अधिक खरगोंजले में है पिदेश में एकांस बिद्धुत अनुसंधान के इंदाप का भोपाल में मालबा ताप परियोजना मद्ध पिदेश फावर जनरेटिंग कंपनी द्वारा खरणबा जले के ग्राम दोगलिया में स्थापित की जा रहा है इस परियोजना के पूरा होने पर अकिले खरणबा को की बिद्धुत चमता 35-35 मेगाबाट हो जाए कि खंडबा पिदेश का लाइट हाउस बन जाएगा पिदेश को विद्धुत की सरवादी कापूर्थी सत्थ पोड़ा ताप विद्धुत के अंद द्वारा की जा दिए मद्ध पिद्धुत विभाग की स्थापना 1945 में की गई एंटी पीसी द्वारा चातरपु जले में 4000 मेगाबाट का फावर हाउस लगाया जा रहा है मद्ध पिदेश में मंदला जले के चुटका गाउं में पिदेश का पहला परमाडू उर्जा के अंद इस्थापत किया जा रहा है बर्ष दोजार साथ में मद्ध पिदेश के उमरिया जिले के बीर सिंग पूर इस्ते संजयता विद्धुत के अंद की 500 मेगाबाट चमता वाली नई उनिट से उत्पादन प्यारम हो गया भांडेर विद्धुत ग्रह को गैस की आपूरती हच वीजी भीजे हजीरा विजयनगर विजयपुर जगदीसपुर पाइपलाइन द्वारा की जागी मद्ध पिदेश का पित्थम गेर आधारित विद्धुत ग्रह भांडेर का है जिसमें कुल विद्धुत उत्पादन की स्थापन इस्थापित चमता 300 मेगाबाट है फिदेश में बैतूल और साजापुर नए ववन उर्जा चेत हैं फिदेश के इंदोर में सरव पित्थम सौर उर्जा से विद्धुत बनाने का सहेंते स्थापित किया गया अमरकंठक विद्धुत के इंद की स्थापना दूतिय पंचवर्थी यह जना में की घई मद्ध्थेश की कुल उर्जा समएं विद्धुत का है फिदेश की राद दानी भोपाल में सौर उर्जा से पानी गरम करने का तेश का सबसे वड़ा सहेंत इस्थापित है जिसकी समता है चंगन हजार लीटर पिती दिन गैसी ये फायर की द्वारा लकडी कटाई की दौरान निकले बुरादे से बिद्धुत रप्त की जाती है सोलर स्टील से सौर उर्जा का उप्योग वास्पन द्वारा आसोत जल एकत्तित करने ही दू किया जाता है पिदेश में खरगोन जिले के करवा में आउसिष्ट को जलाकर विद्धुत रत्पादन करने का जनरेशन ये उजना इस्थापित की गई पिदेश में देश की पहली जॉइंट सेक्टर कंपनी मद्द्द फिदेश विंडर फार्म लेमिटेड मद्द्द फिदेश में गठित की गई नई पबन उर्जा नीती वर्ष दोजार बाराय उमंजूनी मिली से बुंदेल खंड सुफर ताब बिद्द फरियोजना चतर पुजले की वरेटी में एंटी फीसी ने 2640 2640 मेगावाट चमता की सुफर ताब बिद्द फरियोजना इस्ताफित किये इसमें 660 मेगावाट की कुल्चार एकाईया होगी पचास फिती साथ बिद्द फरियोजना नर्सिंग पुर जिले में है चरण एक में 8800 मेगावाट की 200 पर क्रिटीकल यूनिट पिदेश में रीबा जिले की गुड़ तहसील में देश की सबसे बड़ा अल्टा मेगा सोलर फायर के स्थाबित किया जाएगा फितेश में दो फिकार की उर्जा संसादन है परमपरागत और गैर परमपरागत उर्जा स्रोतों में है कोईला बिद्धोत ताप उर्जल परमाडू उर्जा पैटॉलियम प्रियाक्तिक गैस और आपका गैर परमपरागत में है पबन उर्जा सो रुजा गूतापिय उर्जा बायो गैस बायो डिजन उतपाधन के तरीकों के आधार पर उर्जा स्रोत जल विद्धुद तापी विद्धुद परमाडू उपिद्धुद तिर बात करते हैं गेर परमपरी बिद्धुत उत्पादन उर्जा के गेर परमपरागत सरोतों को उप्योग करने में मद्ध पिदिश तीसरा जाज जाए पहले पर गुजरात पर आंद पिदिश और फिर मद्ध पिदिश ठीए बात करते हैं सोर उर्जा की विद्ध बनारे कारखान पिदेश में सरपित्थम इंदोर में इस्थापित किया गए सौर उर्जा का अधिक प्योग के देश में जहाबुगा की गरामिरी चेत्रों में किया जाता है मद्पिदेश सोलर कुकर के उप्योग के मामले में पित्थम इस्थान पर है विसका सबसे बड़ा सौर उर्जा सेंथ एटार सी हो संगादबाद में लगाए गया कस्तूर बाग्राम इंदौर पूर्टा सौर उर्जा से आपूर्टी होती है इसकी सौर उर्जा अधारित सीथ गय भुपाल में लगाए गया बात करते हैं जह उर्जा राजमें बायोगेस से विद्धू उत्पादन का 13.50 मेगावाट उत्पादन भूसी आधारित सेंथ धार जिले के जादू खेडा में 0.69 मेगावाट चमता का भूसी आधारित विद्धू सेंथ इस्तापित किया जा रहा है इसके इलाबा इंदौर और बालागाट में भी भूसी आधारित वायोगेस सेंथ थे नैप्था आधारित गैसी विद्धू सेंथ ग्वालियर में निजी छित के साय उक्सी स्थापित किया गया और शिष्ट कच्रे से विद्धू उत्पादन काटवाग खरगोन में वायो खोई से विद्धूत उत्पादन किया जा रहा है राज में जिट्ठोफा से वाई फ्यूल बनाने का दस किलों पार्ट का सेंथ बौस गड़ी मंडला जिले में लगाए गया थे पवन उर्जा मद्विदेश की भोगोली सरचना पवन उर्जा के लिए आधरस्तात्मक है द योजना जामा गोदरागी में निजी छित के साथ इस्थापित की जा रही है वैतूल और साजापूर में पवन उर्जा सेंद इस्थापित हैं फिदेश में सरवाधिक पवन चक्किया आपकी इंदौर जिले में हैं गुना एवं मंदसोर जिले में विंड मॉनेटरिंग का सब्सक्राइब क्रम से विद्ध फाधन किया रहा है कि अदेश की पहली सहयुक्त छेथ की कंपणि मुदय फार मोठी में बात इस्थापना बरू सेंग चंता मेगावामीत राज काई तो चांदनी बुर्हानपुर में इससे कोईला मिलता है तावा से और तापती नदी से पानी मिलता है ठीक आप होड़ती होती है यह 1953 में इस्थापित हुई इसकी छमता है 17 मेगवाट नैपानगर कागजमिल बुर्हानकुर को इससे लावानवित होता है तरहें अमरकंठक अनु मद्विदेश इससे लावानवित होता है सत्थपुरा साड़नी वैतूल पाथर खीड़ा में इससे कोईला मिलता है पाथर कीड़ा से पानी मिलता है नदी तावा नदी से यह 1964 में स्थापना हुई इसकी 107.5 मेगाबाट इसकी चमता है मद्पदेश राजिस्थान तीन अनपाथ दो में लावान वित होते हैं त्रेबिंध्यांचल वेडन सिंग्रोली सिंग्रोली का कोईला और रेहंद नदी से पानी मिलता है 1982 में इसकी स्थापना हुई 3266 मेगाबाट पांच राज्यों तथा दवन्दुई 1982 में स्रीमती इंद्रा गांधी द्वारा रूस की सायता से मद्पदेश के सरबादिक बड़ा सायंत 2001 में स्थापित किया गया जबलफूर कोईला और नदी से पानी इससे मिलता है 1960 में स्थापित हुई 159 मेगाबाट इसकी चमता है मद्पदेश इससे लावान वित होता है फिर संजय गांधी उमरिया में जाहला च्षित का कोईला और जाहला नदी का पानी मिलता है और 1993 में इसकी स्थापना हुई 1340 मेगाबाट इसकी चमता है मद्पदेश इससे लावान वित होता है पेंच छिदवाड़ा चिदवाड़ा का कोईला और पेंच नदी का जल 210 मेगाबाट है इसकी चमता मद्पदेश और महराष्ट इससे लावान वित होते हैं फिर है आपका संजय कांती होई यह फ्यंच देखी लिया दादा धूनी वाले खंडवा में इसकी 2000 मेगाबाट है मद्पदेश गुजरात इससे लावान वित होते हैं फिर मांड़ू ताप प्रयूजनंधार में मद्पदेश और गुजरात इससे लावान वित होते हैं हिए सागर में है याद रकना 1000 मेगावाट है सकी चम्टा है और इससे मद्द्द पिदेश बिन्द पिदेश कोईला चेत में है ठीक फिर मालवा ताबेदुत गिरें एक खंडवा में ठीक है इसकी छम्दा कितनी है 2000 मेगावाट जनवरी 2008 से फ्यारम हुए अमरेकंठक विस्ता रिकाई उमरिया में 2010 में से सुरी 210 किलो मेगावाट है और 2600 से इसकी उत्वादन है इसमें फिर बात करते हैं जल्विद्द केंदों के बारे में जल्विद्द केंद एक केंद हो गया आपके इस थापना हो गया चमता हो गये वह लावान वीत राज्च वे घांधी सागर भानपुरा मंद्सों में इसकी इस्थापना 1960 में की एक की चमता है मेगावाट 115 मेगावाट मद्विदेत राजिस्थान पचास अनुपाद में भिवाजित लावान विथ होते हैं फिर राड़ा पिताब सागर रावद भाटा चित्तोडगर में 1960 में इसकी स्थापना हुई 172 मेगावाट है इसकी चमता मद्विदेत राजिस्थान इससे लावान विथ होते हैं जवाहर सागर कोटा में सम्ता सित्वल्वा जाला सिट्राइभ उढ। मिर्जापुर्जापुर उत्तर पिढूतों साथ मैं उत्तर पिढूत में इस 1902 में एक सो साथ है सिकी मेगावाट चमता मुद्वृत की उत्वादन करने की मद्रेश महाराष्ट की सायुक्त परियोजना महेशों जल विद्वृत परियोजना महेशों धार में 2006 में स्थापना हुई 1000 MegaWatt है कि चमता वाड़ सागर परियोजना में सीधिय में परियोजना में 1985 में इसकी स्थापना हुई 110 MegaWatt इसकी चमता है मद्डेपितिष, बिहार उतरपिदिष इसके लावान बित होती है टांस परियोजना रीवा में सप्सक्राइब 315 मेगावाट है इसकी चमता है फिर मल खेड़ा दोहजार आठ हमें स्तापित हुई 40 60 मेगावाट इसकी चमता है चांदेल परी वजना खंडवा में 15 मेगावाट इसकी चमता है मही खेटा यार मोहिनी सागर इस खरगोन में 60 मेगावाट है इसकी चमता बीर सिंग पूर मरिया में 1991 में स्थापित हुई और 20 मेगावाट इसकी चमता है तो याद रखना यह था हमारा उर्जा संसाधन आंगे हम बात करेंगे किसी परिदिस एवं पसूधन के बारे में ठीक हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मद्द्पेदेश सामान ग्यान के बारे में तो इसमें हम लोग बात कर चुके थी लास्ट लेक्चर में और जास अंसाधन ठीक है अब बात करेंगे हम लोग किरसी परिदिस एवं पसूधन से संब्दी चेप्टर यह मद् पिदेश सामान ग्यान के नाम से जो प्रिले लिश्ट सुची बनी हुई है उसी में डालते जाए है तो यह है आपके आखड़े तो याद रखना है यह हर टाइम बदलते रहते हैं ठीक है तो यह आखड़े आपके पुराने हो चुके हैं आपको रटने की जरूएत नहीं ह जो हम लोगोंने current face पड़ा था MP का और अगर आपने नहीं देखा है तो पूरा 2019 का current face हम लोगोंने पड़ लिया है तो वो ड़ला है आपका मद्देश current face 2019 के नाम से जो playlist सोची बनी हुई है MPG के मद्देश current face 2019 के नाम से बनी हुई है उसी में सभी lecture आपके डले हुए है और बहुत अच्छे से समझाए गया है ठीक है तो यह आखड़े सब उसी से देख लेना ठीक है जितने भी आपके अब बात करते हैं अनपूरा योजनान तग ये 2015 सोलह में अनुसुचित जाती के 1783 then क्रिस्कों को लाबान वित किया जा चुका है इस सिग्यपिय वर्स 2016 सपर अनुसुचित जाती के 126,000 क्रिस्कों को लावानवित किया गया है फिर आपका नेशनल नेशनल मेशन ओन आइल सीड एवं वाइल पॉम यूजना यह 2014-15 से संचाले थे इस यूजना का पुद्देश पिदेश में तिलहानी फसलों के उत्पादन एवं उत्पादक्ता में बिद्धी करना है सुव्यावीन फसल को अती वर्षा एवं अल्व वर्षा से होने वाले नुकसान से बचाने तथा उसकी उत्पादक्त बढ़ाने में उपयोगी रिज फरोपद्धी को पिदेश में पुरसान किया जा रहा है पिद्धीस में लगव एवं सीमान किसकों को लाब देनाने की दिश्टी से वर्ष दोजार पंद्रे सूले में दोजार चोदे तथा दोजार सूले सत्रे में अत्रिक्त छेसो बारे कस्टम हाइरिंग कैंद निजीचित में इस्थाफित करने का नेड़ लिया गया है 2016 में किर्सी यंतों के बड़े 82 हाइटेक हब निजीचित में इस्थाफित किये जाएने किर्सी यंतों के उपयोग से उत्फादक्ता में बिद्धी के लिए सासंद्वारा फित्ती वर्ष 200 ग्राम का चैन यंत दूद ग्राम के रूम में किया जाता है आंगे बात करते हैं कि फिदर्षन मिनी किट की यूजना के अंतकत 2015-16 में 6,86,126 फिदर्षन मिनी किट आयजित किये वर्ष 2016-17 में यह बंद कर दी गई यूजना वर्ष 2013-15 मौसम आधर उध्यान की फसलों को फ्राक्तिक आपता यूजना मौसन के मौसम के विप्रेथ पिर्भाव से फसलों की छती चती पूर्थी है तो मौसम आधर एक फसल वीमा यूजना लागू की गई है वर्ष 2016-17 में खुल्ब मसालों का उत्पादन यह पुराने आगडे है उसमें जाकर देख ले टीगा नए आपर उसमें दिये गई है प्ut Birdi की इस ओचना के इन्तवार हर यूजना के अंतवत पिदेश के चाल्य जिलों में इसन के करियान्वन किया जाए औहुझी आप्जतियव पादब नए जन नीजी भागीदारी योजना कि अंतरगत पिदेश में कमपोजिष्ट, लोजिस्टिक, हब, पावार, खेड़ा होसंगबाद में इस्ताफित किया जा रहा है राष्टी किरसी वाजार योजना भारत सरकार की इस मत्पूर योजना को भोपाल की करोंदी मंडी में 14 फरवरी 2016 पाइलेट रोम से फ्यारम किया गया, 23 चैन में इसमें 19 मंडी सम्थियों में लागू किया गया 31 मार्च 2017 तक 23 चैन में 30 और मंडी सम्थियों में लागू किया जाने की कारविया कि जा रही मार्चल मंडपदेस की सरवादिक मर्त्पूर फशल है यहांकी, म्डपदेस का खाद्यान उत्पादन में देशBeM 4 स्थान है 19 चैना अल्सी दलहन अक्रीम की पशान में मर्चल प्तम इस्थान प जवार्ग तलहन के उत्पादन सिंग में 26 स्थान है मद्धिदेश में कुल किर्सी योग भूमी का 43 बितीसद भाग एक फसली है लगवब 57 बितीसद भाग दूई फसली है किर्सी के दगत आता है बात करते हैं आगे हम लोग किर्सी उपज में विद्धी करने के उद्धेश से पिदेश में बिपुल उत्पादन कारिक्रम चलाए जा रहा है अनुसूचित जन जाती के किर्सकों की आर्थिक सिती सुधारने के लिए पिदेश में सूरजधारा योजना चलाए जा रही है सूरजधारा योजनक किसे समंदिते अनुसूचित जनजाती के किरिस्कों को आर्थिक सहायता देने से मद्ध पिदेश का दलहन उत्पादन में 22 पितिसत साय पिदेश के दलहन तलहन का उत्पादन का 13 पितिसत उत्पादन करता है मद्धपिदेश में किसानों के हित संरक्षन हितु पिद्यक जिले में किसान परिशत का गठन किया गया इसका द्यक्ष होता है जिलापंचयात अद्धेश मद्धपिदेश में खंडवा खरगोन को सफेद सोना कचित कहा जाता है मद्ध पिदेश में वेयर हाउसिंग एंड लोजिस्टिक्स कॉर्पोरेशन की वर्तमान में 218 साखाओं पर 61.13 लाग मैट्रिक टंग और सचम्ता कारिशीले आंगे बात करते हैं इन दोर और जैन देवास भोपाल पिदीशार सेवर हर्दा होसंगाबाद सतना जिले में कुल नौ इस्थानों पर 4.5 लाग मैट्रिक टंग चम्ता काई स्टील साईलू प्रोजेक्ट मद्पिदेश में पित्थम बार पीपीपी मोडल पर इस्थाफित किया जा रहा है अब बात करते हैं मद्पूर बिंदू यह जरूरी है ते इन्हें याद रपना है आपको क्योंकि डारेक्ट पूछ लेते हैं कई बात परीचाहूं मद्पिदेश में सोयावीन की सरवादिक उत्पाद अगता है और उत्पादन उज्जेंजले में होता है मद्पिदेश में सोयावीन की सरवादिक उत्पाद अगता इवं उत्पादन कहा होता है उज्जेंजले में गन्ने का सरवादिक उत्पादन निवार छेत में होता है सहकारी छेत का सोयावीन कारखाना सिवनी में है सोया विस्किट सैंत भूपाल में है विराष्टी ये सोयावीन अनुसंदान के अंदा आपका इंदोर में हैं। इंदोर में देश की पित्थम जेविक खाद इकाई इस्थापित की गई। अब सिष्ट से जेविक खाद बनाने का सेंद आपका ग्वालियर जिलिम हैं। सहकारी छित का कीटनासक सेंद कटनी में हैं। महला किसानों किप्ति सीक्षण की युजिना डेनमार्क सरकार की साहता से संचालित की जा रही है। मद्द पिदेश में किर्सी बिभाग का नाम अकिसान करने आना। तथा किर्सी बिभाग हो गया है। मद्य पिदेश की लगवग 20% जेद्षण गार किर्सी पर निर्भर करते हैं आँगे बात करते ह inglés मद्य पिदेश में की लगवग 70%听 1 देख लिया मद्य पिदेश में 49% पिदीसद छेद फल पर किर्सी होती है पिदेश में किर्सी जोतों का छेद फल 150 एक्तालीस लाक हेक्टर है मद्लक्रेस किरसी जोतों का ओसाताकार एक्तालीस लाक हेक्टर है सुरी ट्रिव वज्यन में एसीया एक दिसम्लाव आठ एक्टर ट्रिक है वज्यन में एसीया का सबसे बड़ा एसीया का सबसे बड़ा स्वयवीन सायन थे वर्स 1289 से कैंसरकार द्वारां पिदेश के 33 जिलों में सुखे की स्थिति के समय सहायता ही तो थ्रश्ट पर योजना चलाई जा रही है इसके तरह चावल ग्याहून और रहर की फसलों को सत्पितिसत कैंदिये सहायता जी जाती है देश के कुल ग्याहूत पादन का 1130 मद्धिदेश में होता है ठीक आगे बात करें मद्धिदेश में मद्धिदेश में मद्धिदेश में को सोयावीन स्टेट का सरवाद्धिक ग्याहूं उत्पादित हुद्धा है मद्विदेश में खरीब की फसलों का कि तीसत बादसट यपकी रवी की फसलों का 38 वी तीसत है मतवत देश Je la Mkpass a उतपादन देश में तीसरा इस्थान है कपास उतपादन में गेहूं के उतपादन में 14 इस्थान को आ की मन्राश नीमत र जी की अफीम उतपादन होता है खंडवाव बुर्हानपूर में गांजा उत्वादा मंदसोर निमच में अफिम खंडवाव बुर्हानपूर में गांजा फिदेश में सरवादिक सरसो सरसो उत्वादिक सुता है ग्वालियर भेंड मुरेना में पिदेश में सरवादिक मुंफली का उत्वादन खरगोंजली में होता है मद्द पिदेश में चनेक का पिलमुक उत्वादक्षे थे बिदी सा और होसंगवाद पिदेश में पीली करांती का सम्मल सरसों अलसी सोयावी की उत्वादन में बिदी से है बात करते हैं अबे पिदेश में सबसे अधिक मात्रा में नाइट प्रोजनिय और वरकों का पेउग होता है रवी की फसलों को उनालू भी कहते हैं यह फसल अक्टूबर नमबर में बोई जाती है और मार्च अपल में कार्चली जाती है खरीब फसलों में चावल, मक्का, बाजरा, उदर, मुंग, तुवर का पास, तिल, मुंग, फली, सोया भी जवार है रवी फसल, रवी फसल, खरीब की मद्द, उगाई जाने वाली फसल को जायत कहते हैं जायत फसल कहते हैं पिदेश में सरवादिक किरसी जोत काकर हर्दा जिले में है और पिदेश में नियुंतम किरसी जोत काकर कटनी और नीमच में है सबसे जान्दा हर्दा और सबसे कम कटनी नीमच देश में सरवादिक फर्ती भूमी मत्द, पिदेश में है सर्वादिक सुद्ध किरसी भूमी बाला जिला आपका उज्जन है नियुंगतम किरसी सुद्ध किरसी भूमी बाला जिला है मंडला राज में सर्वादिक चेत्वल बसोय आप इनकी खेती की जाती है यहां दूसरे स्थान पर ग्याहूं की खेती है ठीक? दालों की छेत्पल में विद्धी सरवादिक चने की छेत्प में हुई है अनाजों में सरवादिक विद्धी मक्का की छेत्प में हुई है तेलहनों में सरवादिक विद्धी सोयावीन की छेत्प में हुई है बालाओ को अत्वादम बढ़ाने के लिए 1998 99. में राष्टी है दलयन विकास युजना प्यारम की गई थी राज में स्यवईन की किर्सी देवास जिले में प्यारम होई थी सबसे पहले सबी जिलों में सोवयावीन की किरसी होती है किन किन में नहीं होती है उमरिय या उकटनी मत्ःपिदेश को 11 सच सहयोजन पिदेशों किरसी जलबाई पिदेशों में विभाजिते कि yapt game गेहु चना सहयोजन पिदेश राज का सबसे बड़ा सस्य सहयोजन पिदेश है यह पूरे मालवा एवन गुंदेलखंड छित में इस साथ इस थे राजमेशन उननी सो साथ में सरप्तम मंडी अधिनियम पारित किया गया था ठीक है मद्धपिदेश में किर्शी की जल्व आई वी है भोगुल की दसाओं के बारे में बात कर लेते हैं यह गया हूँ है यह फसल हो गए आपकी यह बरसा चित्तों के सेंटीमीटर में तापकरम सेंटीगेड में और मिट्टी तो गया हूँ के लिए बरसा जरूरी है पचचतर से सेंटीमीटर और तापमान है 15-25 सेंटीगेड दोमट हलकी कछारी मिट्टी जरूरी है चावल के लिए 125-200 सेंटीमीटर बरसा की जरूरी होती है तापमान की 20-27 सेंटीगेड इसके लिए मिट्टी जरूरी होती है दोमट दलदली चिकनी फरेचना 100-200 सेंटीमीटर बरसा च काली और जलोड मेरे था इसके लिए अच्छी रहती कपास 60-100 cm 20-25 cm ताबमान काली और जलोड मेरे था तुगर 100-200 cm बरसा 20-26 cm ताबमान और शिकनी दोमत मिट्टी जुआर में 75-100 cm बरसा 15-26 cm ताबमान दोमत कच्छारी गन्ना 100-200 cm मीटर 15-24 cm ताबमान हलकी दोमत चिकनी बिट्टी मद्विदेश के किर्सी चेत किर्सी विभागों तो आरह मद्विदेश में 5 किर्सी पिदेशों में विभाजित किये गए पहला है फ्रस्टिम में काली मिट्टी का मालवा पिदेश इसमें मंदसों नीमच रतलाम जाववा बढ़वाने हर्दा धार देवास उज्जन साजापुर इंदोर खंडवा खरगों आधी ज्वार एवं का पास के लिए पिदेश हैं फिर मद्द उत्तर पिदेश उत्तर में ज्वार ग्यां का पिदेश मुरेना से उपर भेंड ग्वालिय दतिया से उपरी गुना छतर को टीकमगड़ जिलेश में आते हैं एक अन पिछड़ा अन पिदेश है इतने छेदवाड़ा बैतूर फिर मद्द ग्याहूं का पिदेश इसमें भोपाल सेहोर होसंगाबाद नरसिंग को रायसेन विदी साहागर दमगोजिले हैं फिर चावल ग्याहूं का पिदेश इसमें उत्तर में पन्ना सतना कटनी और मरिया जवलपूर सियोनी की दच्छड़ तक की बेटी सामिल है फिर की आधार पर मद्द गेश को साथ खिर्सी चितरों में बांट गया है जवार का गचित गुना सेवपुरी सेवपुर पस्चमी मुरेना फ्रेग्याहूं वाज वाजवार का चित बगेल-कंड मालवा के पथार कमदवा भिन्ड मुरेना गौलियत तक कपास वाज़न मंदसो साजापूर्ण, राजगर्द देवा, सेओर, कपास का चित, पश्चिमी मद्धिदेश, इसमें खंडवा, खरगोन बढ़वानी, धार रतलाम जाबुगा, चाबल वा कपास चित, खंडवा, चाबल कपास ज्वार चित, सिवनी चित वाड़ा बैतुर, चाबल का चित, बगेल खंड चित, सहडोल मंडला, बालगाट सिवनी सित, सीधी जवल पुराति इसमें, ठीड़ूर्ण, फिरे मोसम के आदार फसलों का परगी कर, रभी की फसल, ग्याभू, चना, मटर, राई, सरसों, अलसी, मसूल, खरीब की फसलों में, चाबल, सोयाबीन, कपास, गन्ना, बोंफली, तिल, तुगर, ज्वार, मक्का, सूर, मुकी, जायत की फसलों में, खीरा, ककड़ी, तर्वूश, खर्वूश, लौपी, कद्दू, ठीक हैं? गन्ना, तमागू, अफिम, पट्टसन, अलसी, तिलहन, सोयाबी, खाद्यान फसलों में, ग्याभू, चाबल, जुआर, मक्का, वाज़र, चना, दाले, तिलहन, मद्द प्देश की मत्पूर् फसलें देख लेते हैं, तिल, ग्याभूं, मद्द प्देश की सबसे मत्पूर संपून फसल है रभी की फसलों में सबसे अधिक चेत ग्याहूं के अंतर आते हैं मद्विदेश का पश्च्वी भाग ग्याहूं छेत के लिए मत हुआ है इस बाग में और सब वर्सा 75 से 117 सेंटीमेंटर तक फिर जवार यह रभी और खरीब दोनों फसलों में आती होता है इ उसी पकार फश्च्वी मद्विदेश की प्रमुक फसल है जुआर वो संपून फश्च्वी मद्विदेश में जुआर होती है जहां ग्याहूं होता है अंतर के बल इतना है कि फश्च्वी की ओर जुआर का छेत बढ़ता जाता है और ग्याहूं का बाग कमता जाता है फिर तिर्विक पिदेश किंतु पिदेश के विभाजन की बाद सेस बची राज में चावल अफेक चाकितक बहुत कम होता है कि तुर में अरहलung मद्विधेश के विभाजन पिदिश के विभाजन के बाद Pan दाल उतने में देश में पित्था स्थान इसका मुद्विष का चना छना पिछले 7 वर्सों में राष्ट की खुल उत्पादन बिद्धी में 49-31 इसका मद्विषका यह रवी की फसल है फ्रहत तिलहन पसलों के नंतरगत खुल तिलहन फसलों के चितफल तता उत्पादन की दौनों में गत वर्स्ट में निस्रित कोहिया मंगोलिया में इसकी किर्शी पीदेश में खरीब मौसम की पिरमुग ब्लावा देने के लििए सासन द्वारा मद्द पिदेश को सुयवीन राज जी घोसिप किया गए पिदेश में सुयवीन की खेती उननी सो चौनसट पैसट में सुरू होई थी ठीट फिर है आपकी अलसी के अलसी अलसी में पिदेश में रवी की महत्वूह φसल है ये गैहू छना जोग की साथ मिलकर बोई जाती है अलसी सभी प्रिकार की मिट्की में होती हैं जहाप परियाब होती है इसका प्रमो खुथपादन चित है रीवा तुर्य तिल ये खरिवकी फसल है इसके पिरमों कुतपादक जिले हैं चतरपु, टीगोंगड, सीधी साइडोल मुरेना सिफपुरी, सागर, दमोर, जबुलफर मंदला, पूर्वी निवार और सिबनी, मुंपली, मुंपली खरिप की फसल है, जो तेल और भोज पदारतों दोनों के लिए होगाई जाती है, मुंपली का उतपादन मालवा कपठार और नर्गदा घाटी के चेतरों में होता है, मद्विदेश के मंदसों रतलाम, धार रतलाम, खरगोन, जहाबुआ बैतूल, चिदवाड़ा वज्जन, राजगर, साजाप्र जिले के प्रमोख उतपादक जिले हैं इसके मुंपली के इसके लिए रेतिली, दोमट, भुरबुरी, तथा पानी के अच्छे, निकास भाली भूमी, जिसमें कानुनिक पता आया तो प्रमोख ली के लिए, खेती के लिए उपयोकत होते हैं, नगदी पसलों के बात करें, मद्विदेश में, तो इसमें है कपास, कपास मद्विदे राजगर सिहोर जहाबुआ जिलों में होती है, पिदेश में देशी तथा अमेरिकीन दोनी प्रिकार की कपास की खेती होती है, पस्टमी मद्विदेश की काली मिट्टी कपास ही तो उपयोकत है, प्रयाब का गन्ना, गन्ना मद्विदेश में प्रयाब उन सभी छेत्रों म अनुसूचित जन्जाती के लगू एवं सीमांत के साहनों को आलापकारी फसलों तता किस्मों के इस्थान वा लापकारी दलहनों या तिलहनी फसलों के उन्नत विपल उत्पादन देने वाली फसलों की वीज उपलब्द कराना पिदेश में सूरजधारा एविजनान तकर 2016-2015 में अनुसूचित जन्जाती के 17,000 किर्षकों को लावान बित किया गया जबकि वर्स्त 16,000 में 118,000 और 114,000 बात करते हैं पसू पालन एवं कुपकोट पालन मत्पितेश में राज पसू एवं कुपकोट विकास निगम की स्थाबना 1982 में की गई 2012 की पसू गणना किन साल 3.63 करोड पसू है दान है और 119.5 लाग कुपकोट बात तक हैं कि याद रखिए हम लोग यह सब देख चुके हैं अभी मत्पितेश के जो आलतिक सर्विक्चन 2018 थी वो भी आपका रेंट पीस में जाकर देखनें उसमें सब दिये गए कितना क्या है मत्पितेश राज पसू एबं कुपकोट बिकास नेगम के केंदरी वीर्स संग्राले ये भदबदा भोपाल को भारतिय मानक वीवरों से आई एसो सर्टिफिकेट 9001-2008 प्रमारपत 25 मार्च 2016 से 24 मार्च 2019 तक के लिए प्राप्त हुआ था बस 1981-82 में पिदेश में ऑपरेशन फिलर्ड सेकेंड कायकरम प्यारम किया गया जिसके तह चार दुख्द संग्हों कौन कौन से ग्वालियर जबलपूर रायपूर और आपना की गई थी किदे केंड में प्रिवर्ते के उजना केंट प्यदेश में इंदो और दुख्द संग्हों के देवास चले की देपालपूल तहसील में स्वक्ष दुख्द उत्पादन कारकरम के किरियान में नहीं तू भारस सरकार की सोईकित ती 15 मार्च 2012 को प्राप्त टिकम्गड और रीवामें नियूंतम पशु घनत है आपका होसंगावाध जिली में राज में सरबादी पशु जन संक्याय सीधी में तथा नियूंतम है आपकी बुर्हान पूर्जिली में राज में शहेकारी डेरी विकास कारकरम की शुरुवात 1975 में आनन्द पदीती प पिदेश में पसू धन सिक्षा के लिए जवलपूर महू में महाविध्याल की स्थाफना की जारी यह對啊 दोग दुतपादन में प्रोसाहन के लिए वर्स 1997 में विस्ट बेंग के सायोग से एकी क्रेट डेरी विकास यह उजना प्यारम की गए मदविदेश में 1980 से आनन्द मॉडल से फेड़ा लेकर ओपरेशन फिलर्ड के दुतिये चैनल को प्यारम किया गया मदविदेश में अमूल पदिती पर डेरी विकास के लिए वर्तमान में ओपरेशन फिलर्ड तीन परियुजना क्रियान पिते पिदेश में सहेडोल मंडला सीधी वालागाट छेदवाडा जिलों में एकी करित आदिवासी डेरी विकास परियुजना संचालित की जाय रही पिदेश में 26 अक्टूबर 2005 से नंदी साला यूजना पैरम की गए कलोर संगों संगोपन काड़कर में इसके अंतरगत उननत नसल की वक्चियों वच्चियाँ को वोसित कर गायों में परिवात्त होने के रिए पसूप पालकों को पिदान की जाती है याद रखिए इसकी ञाड़ा ले लिजिए क्योंकि आक्रे बदलते रहते हैं लेकिन फिर भी आपको पड़ लेकि यह अinelर्ल यह भी ले लिए उसे देख लीजे ज़रूरी ठीक है क्योंकि उसमें नए आकड़े दिये गए आपके अब इसमें देखना है मैं किरसी चेत की पिरमुक संस्थाओं के बारे में एबंकेंद के बारे में इसंस्थाओं आपकी यह मुख्याले है राष्टिय दान अनुसंदान के अंद आपका बढ़वानी में कफास अनुसंदान के अंद खरवोन में आपका किरसी अभियांद की अनुसंदान के अंद आपक जवलपूर में उद्ध्यान की विश्विद्याल है मंदसोर में एसिया का सबसे बड़ा सोयावीन सयन्थ उज्जन में फिदेश का पहला सेल्ड रिच जैविक सयन्थ भोपाल में मवेशियों को कचारा बनाने का सयन्थ धार में भारत की विथम जैविक खेतिकाई इन दौर में जवाहलाल लहरू किर्सी विस्विद्याल है यह जवलपूर में 1964 में अंतराश्टी मक्का यह ग्याहूँ अनुसंधान के एक खमरिया जवलपूर में अंग राश्टी अंगूर अनुसंधान कें रतलाम में राश्टी सोयवीन अनुसंधान कें इंदौर में दलेन अनुसंधान कें अमलाहा सिहूर में राश्टी खरपत्वा विकान विज्ञान अनुसंधान कें दापका जवलपूर में सेल्चित विग्यन जैविक खाथ सेंथ भो पवार खेड़ा में होसंगवाद इंडियन इंस्टिटीटूट उप सोईल साइन्स मोपार में नए आखड़े देख लेना पिर्मुक फसलों के उत्पाद में तिथमस्तान ग्याहूं में चतौरत नमबर पर याद रखिए लेकिन नए आखड़े देख लेना तीसरे नमबर छावर में चाटा सोयावीकाम तेलहन में दुतिया दलहन में पितं ज्वार में दुतिया चना में पितं कपास में तित्या सरषों में दुतीया ठीक है यह 2016 2017 की है आफ भू 1819 की शर्टान देख लेना है ठीक वहाँ जाका करंड़ में तो यहां हां नवस्कार दोस्तों चलीए तो हम लोग बात करें दें मद्ध्विदेश सामान गयान की बारे में मद्ध्विदेश सामान गयान की नाम से जो आपकी पिले लिष्ट सुची बनी हुई है उसी में डले हुए है ठीक है चलिए तो देखते हैं वन संपदा एवन एवन नजीव मद्ध्विदेश का फिसासन मद्ध्विदेश का वन फिसासन वन वरत कितने हैं मद्ध्विदेश में 16 फिर वन बंडल 62 फिर उफ वन बंडल 473 फिर परीचेत 1871 परीचेत सहाइग वरत तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग वन वरत के वारे किसके वन वरत के वारे मद्ध्विदेश के सर्वोच वन अदिकारी होता है पिधान मुख वन सरग्चक होता है पुनर गठक गठिद मद्ध्विदेश में 16 वन बंडल बंडल का फिर मुख अदिकारी है वन सरग्चक खंडवा याद रखना है खंडवा बंडल ब्रत है जो यह सबसे बड़ा बंडल ब्रत है जिसके अंतरगत 9,290.74 किलोमीटर बंडल आता है याद रखना है खंडवा सबसे बड़ा बंडल ब्रत है सबसे बड़े तीन महा तीन बड़े बंड़ेतों की बात करें सरवाधिक बड़े तो यह खंडवा है आपका जवलपूर है रीवा वो सबसे तीन सबसे चोटे बंड़ेतों की बात करें तो होसंगवाद इंदौर ब मन्दल की बात करें तो बन ब्रिथ उन्हां बनमंडलों में विभाक पर किये जाते हैं । इसका पिर मुख अधिकारी वन मन्दल आधिकारी होता है सर्वादिक बड़ा पनमंडल आपका मंडला जवलपूर ब्रत का भागे सर्वादिक बन आवरंड बाली छेत फल बाली जली 2015 गिम्सा वाला घाट छेत बाला सीधी नियूनतम बन आवरंड छेत फल बाली जली साजापूर ओज्यन रतलां सर्वादिक बन आवरंड बाली पितीसाप बाला घाट सेवपूर अमलिया नियूनतम बन आवरंड बाली जली साजापूर ओज्यन रतलां ठीक आँगे बात करते हैं वन बर्गीकन बनों का वहुलिक बर्गीकन ऊष्ण कटी बन दिये वर्ण पाती बन इसके लिए जरूरी बलसा होती है पच्छास सेंटीमीटर से सो सेंटीमीटर यहां के मुठ बन है सागोन सीसम नीम पीपल आदीक बैक्च ऐसे बन सागर जबल पुछे दवाड़ा दमो चतरपूर पन्ना से उनी होसंगाबाद में मुक्रूप से पाए जाते हैं फिरा अपना उस्ट कटी बन दिये अर्द फ साइ तिनसा जामू महुआ सेजा हर्रा आदी व्यक्ष मिलते हैं ऐसे बन मंडला आपके बालागाट मंडला सीधी सेहडोल आदी में पाए जाते हैं तो रहें आपका उस्ट कटी बन दिये सुस्क परड़ भाती बन यह पेप्चा के कम परसा वाले होते हैं 25 से 75 सेंटीमीटर बरसा चाहिए होते हैं इसमें आते हैं बाबूल हर्रा पलास तेंदू सीसम हल्दू सावन सावन सीसम आदी ठी यह बन पाए जाते हैं आपके सेवपोर सेवपरी रतलाम मंदसों टेगंगर दतिया मंडला आदी जलों में बनों का पिसासनिक समीकर्ण संरक्षिद बन यह कुल बनों का 32 दसमलो आठ पिती सत हैं यह बन है यह बे बन हैं जिन पर सासन का पूर नियंत से रहता है इसमें पसूचारण एकम एवं लगड़ी काटना पूरता सनिसिद्ध होता है तरह आरक्षिद बन एक पूल बनों का 65 दसमलो आठ पिती सत हैं लैसेंस के तहट इन में कटाई होती है आवर की के बन इन बहुत कम आत्रा में 1.8 पिती सत हैं इन बनों में पसूच बन में पसूचारण एवं लखड़ी काटना पूरता निसिद्ध होता है ती फिर बात करते हैं विभिन विभिन बन साहगोन इसका बनस्पतिक नाम में टिक्टोना टिक्टोना ग्रांडिस राज के मद्ध छेत में केंदेते हैं राज के कोल बन छेत फलका 27 देसमलो आठ प पिदेश चेत में होसंगाबाद बोरी गाटी जबलपर वैतुलसागर चिदवाड़ा मंद्ध जिले में हैं फिर है साल सबसे जान्दा मद्ध पतिस में सावोन ब्यक्ट पाए जाते हैं ठीर है फिर है साल इसका नाम बनस्पतिक नाम है सोरिया रोष्टा यह चेत पूरव मद्ध पतिस का है फुल बंचेत का सोले दसमलों जंगमन भाग पर रिष्टे थे इनमें मंडला बालागाट सीरी सरेडोल जिले में पाए जाते हैं इसका बनस्पतिक नाम है डेंडो कोलीमस यह पाए जाते हैं बालागाट बैतूब जबलपूर से उनी मंडला सागर और भ में जाने की बाप चूथ मद्ध पतिस के उत्तर मद्ध पूरवी जिलों में हिस्तित हैं देश के कुल तेंदुपत्ति का साथ पिती सत मद्ध पतिस में पाए जाता है राज में लगबक दो सो साथ वीडी कार खाने कारगत हैं पिर मुक्षेत हैं सागर में सरवादी फिर जब चतरपूर भूपाल जवलपूर रहेगा सीधी सहडोल में ठीक खेर वेक्ष सिवपुरी और बानमोर बानमोर मुरेना में कत्था बनाने की एक कारखाने हैं पिर मुक्षेत हैं इसके गुनाज सिवपूर सिवपूरी जवलपूर सागर दमोह उमरिया होसंगबाल फिर हर्रा ब्यक्ष की फलों में 35-40 पितिसत टैंडिंग पाये जाता है पिर मुक्षेत हैं इसके छिदवाड़ा जबलपूर से उपर वालाघाट सहडोल बैतूल पन्ना सिवनी मंडला सतनास होसंगबाल हर्रा सबसे अधिक वालाघाट बनब्यत में पाये जाता है तीर तहां प्रयापका लाख मद्यपदेश में पलास कुसमबेर की व्यक्षों और अरहर की पोदों से लाख प्राप्त होता है उमरिया में लाख बनाने का सरकारी कारखाना है पिर मुक्षेत हैं इसके छिदवाड़ा जबलपूर सिवपूर बालाघाट सहडोल बैतूल पन्ना सिवन मंदला सतना फ्रैगोन राज में बबूल सलाई के वेक्ष परयाप्त हैं जिन से गोन निकाला जाते हैं जाबूआ धार खंड़ा खरवोन गौालियर से उपरी मुरेना रतला में इपाई जाते हैं विलावा वेक्ष से प्रात विलावा फल भी बहुत उपयोगी है छिदव माड़ा में पाए जाते हैं फिर महुआ महुआ व्यक्ष प्राप्त महुआ फल का व्योग सराव औस दी दोनों में होता है यह अभी पूरवी जिलों में विसेश रूप से मिलता है अब देखते हैं मत्पूर्थ तत्त क्या है मत्पूर्थ तत्त वन अधीनियम 1927 के अनुस देश में सरवादिक 94,689 बर किलोमीटर बन चित मद्पूर्थ में है जो राज के कुल चित फल का 30.72 पितिसत हैं सकल राज घरेलू उतपाद में वन की चित कान से 1.97 पितिसत पिदेश के किरसी जलवाई चित्रों के अंतरगत भोपाल जबलपूर रीवा ग्वालियर साग इंदौर खंडबा चाववा रतलाम सीवनी बेतूल में एक-एक अनुसंधान विश्तार विरत इस्थाबित की गए पिदेश में व्यक्षारोपन को प्रोसाहन करने के लिए नीजी वूमी में व्यक्षारोपन प्रोसाहन यह जना लागू की गई पिदेश में राष्टी के उद्ध्यान अब भ्यारन के अंतरगत कुल छेत फल कि 10.99000 किलोमीटर हैं जिनमें सिवन छेत 9.12000 किलोमीटर हैं आगे बात करते हैं लोग भारतिय वन संस्थान देहरादू कहां है भारतिय वन जीप संस्थान कहां है देहरादू द्वारा 2014 की गड़ना में मद्ध्य देश में बागों की संख्या देश में कुल बागों की संख्या कितनी थी 2226 जिसमें से मद्ध्य देश में 308 थे लेकिन करेंट पेस में आपको बता चुके हैं ठीक है वहां जाके थोड़ा डिटेल से पढ़ लीजे लेकिन यहां बता देते हैं कौन किस आपके कितना 2929 साथ 2966 2018 में जो रिपूट आई है बाग की गरना की तो देश में हमारे में 2966 कुल बाग हैं जिनमें से मद्ध्य देश में आपके मद्ध्य देश में हैं 526 कितने हैं 526 मद्ध्य देश में हैं ठीक है कि अधिक अधिक कर लें कि गलत बताने से अच्छा है वाई तोड़ा इंतिजार के लिए तो देखिए हैं सही है मद्ध्य देश में आपका है 2018 में 526 और कुल टोटल हैं आपके 2966 पता है आपको विस में टाइगर प्रोजेट के जनमदाता कौन है ग्रिनी मैनफोर्ट और भारत में कहलास संकला ठीक है चलिए आंगे हम लोग बात करते हैं पिदेश में पहली बार 2016 में संकट प्रजाती गिद्धों की गर्ना की गई पिदेश में साथ प्रजाती के लगबख साथ जार गिद्ध पाए गए गए सालवीच संक्राण पर मद्वधेश सासंद वारा पिदेश में वर्ष 2007 से 2011 पूर्ण पितीबंद लगाय गया था परंतु 2008 में सालवीच संक्राण पर पितीबंद अटाती हुए संक्राण का नायने की निर्देश दिये गया 2015 में सालवीच का संक्राण 11,161.72 कोईंटल किया गया 2016 में 3,966.10 कोईंटल सालवीच का संक्राण किया गया अक्टूबर 2016 में सालवीच को आराष्टी एकरत वनपज घोसित किया गया आराष्टी एकरत वनपज में अचार गुठली पलासलाक हर्रा महुआ पूल महुआ गुठली करंज बीज नीम बीज आधी आते हैं आगे बात करते हैं मद्विदेश राज्य वनविकास निगम कमपनी अधीनियम 1956 के इंतगत 24 जुलाई 1925 को राष्टी एकरिसी आयो कि अंत्रेम रिपोर्ट के आधार पर मद्विदेश समय राज्य वनविकास निगम लिमिटेट की स्थापना भोपाल में की गई थी याद रखनाया भारतिय वन रिपोर्ट 2015 के अंवसार यह पुरानी है जान्दर टेंट भोणी रखनाय ठीक है राज्य में कुल बन का 65.75 अरक्षित बन और 32.85 अरक्षित बन और 1.85 जिसमें बरगीकित बन है आ बरगीकित ठीक है राज्य में कुल 925 वन ग्राम इस्ते थे जिनमें से 98 वन ग्राम राष्टिय वन उद्ध्यानों अब भिहारनों में इस्ते थे मद्ध पिदेश में एक पूंच लिया था पिछली बार में ने देखा कई बार देखा किसे पूंचा विया है किसे मद्ध पिदेश में उचन कटी बन दियए बन पाए जाते हैं मद्ध पिदेश में किस तरह की बन हैं उचन कटी बन दियए बन मद्पिदेश बनों का वर्गी कर पांच आदारों पर यता फिदेशिक आदार, भोगोलिक आदार, तिरजाती आदार, सास्की आदार, वन विभाग के आदारपत किया गया है मद्पिदेश में सरवादिक बन शागुन के हैं, दूसरे इस्थान पर साल के हैं मद्धपिदेश में सिवफुरी में प्राधेशिक वन स्कूल स्थापित थे, मद्धपिदेश में वन पहरेदारी का टैनिंग स्कूल बैतुल में और आपका रीवा में. बनों का सत्पिती सत राष्टी एकन करने वाला देश का पित्थम राच्य मद्धपिदेश. मत्विदेश में बनो का राष्टी एकन कब हुगा 1970 में याद रखना है पिदेश में वन के राष्टी एकनन के तहट सरफ कितम तेंदुपत्ता का राष्टी कन किया गया था मद्पिदेश में खंडवा बैतूल होसंगाबाद बाला काट जिलों में पचास पितीसर से भी अधिक भूमी वन अच्छा दित है ठीक सरक्षिद वन सरवाधिक चतरफुर वन बैत में है वो सबसे कम है आपके खंडवा बैत में याद रखिए मद्पिदेश में बन बिकास निगम की स्थापना 1975 में की गई है मद्पिदेश में बन बिकास निगम की स्थापना याद रखना है 1975 में की गई है मद्पिदेश में बन वन जीव सरक्षन अधिनियम 1974 में पारित किया गया मद्ध पिदेश में सामाजिक वन की योजना 1976 में तारम की गई मद्ध पिदेश में देश के 60-30 सत तेंदूपत्ता का उत्पाधन करता है तेंदूपत्ता उत्पाधन में पिदेश का पिथम देश में पिथम इस्थान है मद्पिदेश का संपूर बंचित, वन विभाग की नियंतर्ण में ने, बिदेश में मुख वन संपधा में सावोन साल बांस अधा मिले है, और गोंड बन संपधा में तेहदूपत्ता लाग हर्रा खेर गोंद आ दिये, तेहदूपत्ता संगरहन का मुख छेत सागर मद्पिदेश आसन द्वारा 1988 में तेहदुपत्ता नीती में बिचोलियों को समाप्त कर दिया है लाग उत्पातन में मद्पिदेश का जारगंड 36 गड़ के बाल तीसरा एक तस्तान है पहले पर कोन है? जारगंड दूसरे पर 36 गड़ हर्रा का उपयोग चरम सोधन पैंटिंग फेस दवाईयां बनाने में होता है मद्पिदेश में देश के कुल लकडी का उत्पादन 20 पी 30 गड़ान है मद्पिदेश में हर्रा का उत्पादन बाला घाट मंडला शिदवाड़ा जवर्पूर सतना बैतुल पन्ना आदी में होता है मद्पिदेश में बबूल खेर वाद्धावडा से गोंद पराप्त होता है सबसे कम बन आपके होसंगबाद बन बिर्थ में है मद्पिदेश के होसंगबाद जिले में साल वेक्षों की सखनता है देखे मद्पिदेश सासन की पहली वन नीती सन 1902 में दूसरी वन वी नीती 2005 में बनी तेंदुपत्ता का 1964 में वास का 1973 में साल वेक्ष का 1975 में राष्टी इकन किया गया अब बनों को सरक्षन देने के लिए कुछ मात्कून योजना है मद्पिदेश सरकार की वन सरक्षन योजना है सबसे पहले है पंचवन 33-33 से कम बन छेत्त वाले जिलों में वेक्षार ओपन की योजना है 1976-77 से त्यारमुई लोकवान की योजना लोकवान की मद्पिदेश सासन द्वारा भूमी स्वामियों के निजी स्वामित की जमीनों पर बनों की प्रिवंदन के लिए अपरेल 1999 से प्यारम की गई फिर वनस्पती वन पंचवरसी योजना कटनी जिले में एक महत्तों कांची वनस्पती वन पंचवरसी योजना की किरियान वेक काल प्डगती पर है फिर संजीवनी आयूवेद और वस्थी पौदों के विपढ़न के लिए संजीवनी आयूवेद की नाम से 22 विक्रेकें प्यारम की गई फर है ग्रीन इंडिया मिसन भारस असन की परियाबन एवं बन मंत्राले द्वारा पचास लाख हेक्टर वन चेत में वन सर्मंधन संबर्धन करने ही तू ग्रीन इंडिया मिसन प्यारम किया गया ग्रीन इंडिया मिसन ही तू चैन किये गए लेंड स्कैप्स एवं कॉरिडोर ने मिलिके थे याद रखिए यहां कॉरिडेर तो हम आपको बता रहे हैं लेकिन जो MP का करेंट पेस है 2019 का वो मैं बता चुका हूं ठीक है और वो सभी आपको लेक्चर मद्पिदेश करेंट पेस 2019 के नाम से जो बना है उसी में डले हुए है ठीक है याद रखिए में पूरा देख चुकि थे हम लोग मांद्पिदेश करेंट पे यह हैं यह है आपके लेन्ट्र स्क और कोरिडोर पहला है पैंच्छ थोड़ा कोरिडोर काना बादाव गड़ और कोरिडोर काहना पैंच्छ लेंड इसके शिफ्री वालियर लेंड़ सके इंजों एंदवर पुज्यन लेंडस्केफ आंगे बात करते हैं आपका फिर खंडवा खंडवा लेंडस्केफ सहडोल लेंडस्केफ रीवा लेंडस्केफ भोपाल लेंडस्केफ सत्पोडा लेंडस्केफ राता पानी नोरा देही पन्ना कोरीडोर सत्पोडा मेलदार कोरीडोर वैतूल लेंड अब बात करते हैं हम लोग मद्धपिदेश में बन प्राडियों के संरक्षन ये तू योजिनाय जो चलाएंगे उन्हें देख लिए मद्धपिदेश सासंद्वारा बन प्राड़ी कि संरक्षन को प्रात्मिक्ता दी गई केंद सरकार की सायता से राष्टी योध्यानों एबं अभ्यारोणों के विकास संब्धन एबं सुरक्षाईतू कई योजिनाय चलाए जा रहे हैं सबसे पहले बात करते हैं प्रोजेक्ट टाइगर सासंद्वारा बस 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर योजिना शुरूप की गई इसके इंतरगर मद्धपिदेश में साथ संरक्षक्षेत जैसे काना वानदवगार पैच पन्ना संजय राष्टी उध्यान सत्फड़ा पानी अब्यारन का चैन किया गया था एं राष्टी उध्यानों अब्यारनों में प्रोजेक्ट टाइगर योजिना के इंतरगर बारत सरकार द्वारां 50 पितिसत आवर्ती व्येटू 100 पितिसत अनावर्ती व्येटू रासी प्राप्त होती है तरह महासीर को राज-मचली का दिया गए मद्यपृदेश में फिर आपकी खरमोर एवं सोन चड़िया सन्रक्चन के लिए राज-जेक अभीनायय योजना पेहरम किये इसके तह जन्भागिदारी के जरिये इनके सन्रक्चन के फ्रियाज किये जा रहे हैं 2005 में प्यारम की यहीं योजना खरमोर कि मामले में सफल से दुई योजना के अंतरग देदी नर खर्मोर कि किसी किसान के खित में जो लाई महीने में होने की सूचना दी जाती है तो उसे एक हजार यदि सेप्टमबर अक्टूबर तक रहने की सूचना पूना मिलती है तो उसे 4,000 रुपे दिये जाते फिरह सौन चड़िया के सरक्षन के लिए चड़िया के अंडों तथा अंडों के हैचिंग तक सुरक्षित रख रहने की सूचना देने वाले को 10,000 रुपे कितना? 10,000 रुपे के पुरुसकार देने का प्रावदाने लेकिन सौन चड़िया के मामले में विसेश लाव होने की जाने का रीट नहीं है तरह सिंग फोनरवास कारक्रम देश में बेलोगत फ्रया ACI सेरों की प्रजाती के संड़क्षन के लिए उनके फोनरवास एतु कैन सरकार की पहल पर राज में कुनों फालनपूर अभ्यारंट सिवपुल का चैन किया गया है एवं ACI सेर ACI सेरों प्रजाती के प्रजाती को प्रजाती को प्रजाती को प्रजाती के योजना प्रजाती की जिसके इंतर के काना राष्टी उद्यान से 15 से 20 गौर जुन्ड बादों गड़ लाकर पुना इस्तापित की जाएंगी फिर है पन्ना राष्टी उद्यान में बागिन की फुना रिस्तापना राष्टी उद्यान पन्ना में बागों के विलोक्तों ने हो जाने के बाद वर्स 2009 में दो बागिने को राष्टी के दूसरी राष्टी उद्यानों से लाकर छोड़ा गया इसमें तरह वन एवं वन जीब सरक्चन कानू वन जीब सुरक्चा दिनियम 1922 वन सरक्चन दिनियम 1923 भारती दंड सहता 1860 के कुछ प्रावदाने इसमें भुराज़स सहता 1956 में मद्पदेश जीब सरक्चन प्राधी केंड किस्ता अपना 2004 में की गई मद्पदेश में पिथम वन नीती 1952 में आई मद्पदेश में नई वन नीती की बात करें तो 4 अपरेल 2005 को गोशित की गई जिसके बिंदू इसके बिंदू वनों का समझनी है विद्दोहन करना लोक वन की तथा विस्तार वन की कि तहत व्यक्चा को बढ़ावा दिना वन अधारी तो देवों को बढ़ावा दिना आजनेंती चराई पर उतनेंतर करना वन सुरक्चा में इस्थानी है समुधाय के कादिकार और एक सहयोग सुनिश्चित करने और बन अपरादी सीख निराकर्ण के लिए जिलों पर विशिष्ट लोग अधालतों की स्थापना करना वन ग्रामों को राज्चस ग्रामों के रूम में मानता पिदान करना इको टूरज में को बढ़ावा दिना राज्च में जे विविता किसनरक्षणdoor वाबिकास को दीखते हूए सासन ने जे विविता किसनरक्षण इसके घतकों को कि सही उप्यों जे विक्सनसादनों के बेहतर उप्यों के उद्देश से जे विविता विभाक का घठन 2000 अब एक में किया मद्यपिदेश में राज्य विवित्ता वोर्ड जै विवित्ता अधिनियम 2000 एक के पिरावधानों के तहित राज्य में मद्यपिदेश राज्य विवित्ता वोर्ड का गठन किया गया अंगला है मद्यपिदेश जै प्रोध्योगी की परिशत राज में मत्पदेश जैप प्रोधोगी की परिशत का वर्स पंजी केर्ट वर्स 2005 में मत्पदेश सुसाइटी रजिस्टेशन अधिनी मुन अठारे सो 73 के प्रावधानों के तैट किया गया था फरिशत का मुक्तायत रहेगा जैप प्रोधोगी की बढ़ावा देने बाले उद्दोगों की स्थापना करना जैप प्रोधोगी की अनुसंधान एवं सिक्षा को बढ़ावा देना आदी इसके इलावा परिशत को जैव फुरुदुग की नीती वर्स 2003 के क्रियान बन की जिम्मेदारी सौफी जाएगी बात करते हम राज जी के बन संस्थानों के बारे में वह उपर जो आखड़े दिये गए पुराने हैं वहां करें अटरफेस में बताए गए हैं राज के पिरमुख वन संस्थान भारती ये वन प्रबंदन संस्थान 1982 के वह पाल में इसका मुख्याले भारती ये वन नुन संथान संस्थान चेत्रिय काल रएला इसका जबलपूर में वन प्रबंदन सिक्छा केंद, वन राजिक महाविध्याले, 1989 इवाला घाट में है, वन राजिक महाविध्याले, 1980 इवा आपका बेतूल में है, उश्न कटी बंदी है, वन संस्थान आपका जबलपूर में है, वन की अनसंथान एवा मानौत संसाधन की का संस्थान इवा आप बोपाल में आपका वन विकास निगम ये बोपाल में आपका मदपदेश का पहला वाइल्ड लाइफ अवेर्नेस सेंटर ये राला मंडल इंदोर में वन नजीप फॉरिंसिक एवं स्वास्त केंद ये आपका जबलपूर में कि यह है जबलपूर में आगे बात करते हैं ये था हमारा राष्ट बंसंपदा एवं वन नजीप अब 14 विक्टर में हम लोग बात करेंगे राष्टी योध्यान एवं अब्यारणों को देखेंगे ठीक अब्यारण हेलो दूस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मद्द पिदेश सामान ग्यान के बारे में तो इसमें हम लोग में तेरे चेप्टर अभी तक खंतम कर चुकें तेरे बाव आपका चेप्टर था वन संपदा एवं एवं वन जीव इसमें बात करने वाले हैं राष्टी योध्यान एवं अब्यारण याद रखिए आपके जितना भी MP से संबंदी चेप्टर कतम होते जा रहे हैं वो सभी मद्द पिदेश सामान ग्यान के नाम से जो आपकी पिले लिष्ट सूचिए उसी में डले हुए हैं ठीक वहाँ जाकर देखते रहे हैं तो बात करते हैं राष्टी योध्यान मद्द पिदेश में 11 राष्टी योध्यान 28 अभ्यारन इसमें 6 टाइयर रजव 2 खरमोर अभ्यारन 2 सौन चड़िया अभ्यारन 3 घड़याल अभ्यारन दो राष्टी योध्यान जीवासन सरक्षण हेतू इस्थाफित किये गए इसके अलाबा 4 अभ्यारन इस्थाफित हैं देश में सबसे अधिक राष्टी योध्यान और अभ्यारन मद्द पिदेश में हैं वन फ्रांडी सरक्षण के लिए काना राष्टी योध्यान में पिशीक्षण की विवस्ता है विस्त का पहला गव्यारन पिदेश की आगर मालवा जिले के सुसनेर चित में स्थाफित हैं मद्द पिदेश का सबसे बड़ा अभ्यारन नोरा देही आपका यह सागर में यह ग्यारे सो चोरानवे दसमलों सरसट वर किलूमीटर और सबसे चोटा अभ्यारन आपका राला मंदर इंदोर में पाँच वर किलूमीटर ती सरदारपूर धार एवं सैलाना रतलाम में खरमोर पक्ची के संरक्चन के लिए हैं करेरा सिवपूरी और घाटी गाओ ग्वालियर अभ्यारन में लुप्त फिरा सौन चिडिया कर संरक्चन किया जा रहा है चंबल के मुरेना और केंच चतरपूर सौन साइडोल सीधी में अभ्यारन में घड़े आल पाई जाते हैं ठीक जाद रखना आँगे बात करते हैं पालपूर कुनो सेवपूर अभ्यारन में गिरी उठ्यान गुजरास से ACI सेव सेरों को वबवर्ग सेरों को इस्थाना अंतरित करने का पिष्थाओ है मद्पिदेश को टाइगर स्टेट की नाम से जाना जाता है राज के राष्टी उध्यान में सरवादिक संख्या में पाय जाने वाला जीवचीतल है केंद्री वन इबं परियाबान मंतला रहे द्वारां पच्मडी देश का दस्वा और मद्पिदेश का पहला वायो इस्फेर रिजर्व छेत गोसित किया गया आचानक मार तथा पन्ना को करम सा दूसरा और तीसरा जैम मंडल आरप छेत गोसित किया गया पिदेश का पहला जीवास उद्ध्यान आपका डिंडोरी तथा मंडला में हिस्ट ठीज़ पिदेश का सबसे वड़ा राष्टी उद्ध्याना काना किसली है प्रोजेक्ट टाइगर ये उजिना लागूंगे तथा एक अभ्यारन राता पानी में राता पानी को 2012 में टाइगर प्रोजेक्ट में सामिल किया गया हो सबसे छोटा राष्टी उद्यान आपका जीवासम राष्टी उद्यान डिलोरी में बांधाओ गड़ राष्टी उद्यान सफेद सेदों के लिए पिसिद्धे कहां यह बांधाओ गड़ राष्टी उद्यान ठीके याद रखिए सफेज सेद्रों के लिए पिसिद्ध है पन्ना इस्तित अभ्यारन जंगली भेसाई तू पिस्तावित है पिदेश का एक मात सरफ उद्यान आपका भोपाल में है पिदेश में प्रोजेक्ट एलिफैंट वा प्रोजेक्ट हंगल भी चल रहा है मत्विदेश में अभी भी लगभग चालीश पिती सद वन प्राणी राष्टी उद्यान एबम अभ्यारन से बाहर रहते हैं दुर्णव प्रजाती का वेडरी वारे सिंगा पिदेश के एक मात राष्टी उद्यान काना किसली में ठीक है 1974 में मत्विदेश के काना किसली राष्टी उद्यान में अमेरिका के नैशनल फार्ग सर्वेसिस के सायव से फार्ग इंटर्ट प्रटेशन योजना लागू की गई मत्विदेश के संजा राष्टी उद्यान का पुरान नाम डूबरी है मत्विदेश के पन्ना में मत्विदेश के पन्ना में पिदेश का एकमात रिप्टाईल पार्क है मत्विदेश में देश का कुल टाइगर संख्या की लगवग 22-32 पिदेश टाइगर पाये जाते हैं जो देश में सरवादिक है मत्विदेश के रीवा जिला पिदेश का एकमात ऐसा जिला है जहां सफेल से पाये जाते हैं माधवराश्टी उद्यान में एक पहाड़ी के इस्तरवर सिखरपफर जॉर्ज कैसल क्यों है माधवराश्टी उद्यान में एक पहाड़ी के इस्तरवर जॉर्ज कैसल नामा के भववन बना हुआ है मधवराश्टी उद्यान को जंगल गले आ रहा है योजना के तहर जोडने का पिस्ता है मधवरश्टी उद्यान अब इंद्रा गांदी फ्रिय दर्षनी राश्टी उद्यान के नाम से जाना जाता है बोपाल का ववन बिहार राश्टी उद्यान एक अनोखा राश्टी उद्यान है जिसे आधुनिक चिडियागर के रूम में भी मानतफ राप थे रीबा जिले में टाइगर सफारी का निर्मार किया जा रहा है सरफ उद्दान वो जैन में भी तिस्ता बे थे ठीक है आगे बात करते हैं हम लोग तो राम सर्व राम सर्व समझोते हैं कि अनुफा देश की 25 आध भूमियों में से एक मत्पिदेश का भोज स्थल भोपाल में इस्तित है ठीक है अब बढ़ गई हुई है ठीक है करेंटर प्यास में बात किया था कितनी हो गई याद रखिए मार्च 2019 तक देश में 27 आध भूमियां थी लेकिन अभी 10 और बढ़ गई टोटल 37 हो गई ठीक है जिनमें से एक भोज मत्पिदेश में भी है 32 वर किलूमीटर ठीक है याद रखिए भोज आध भूमिक आए मत्पिदेश में ठीक है आँगे बात करते हैं भालतिय पक्षियों में सबसे छोटा पक्षी फुल चुकी मत्पिदेश में बहुत देखा जाता है थिक्रा पक्षी पपिया जैसे दिखने वाला सिकारी पक्षी है या मत्पिदेश में सरवादिक संख्या में पाए जाता है सरवादिक बासब्यक्च मद्धिदेश में पाये जाता है सामाजिक वन की योजना के एक कारिकरम के रूम में पंच वन योजना 1976 से सुरू की गई राज के 33 फिती सत से कम वन वाले चेत्रों में यह योजना लागू की गई बन छित वालों रेंजाओं को विसीख्षण वाला घाट में दिया जाता है वन पाल एवं वन रक्चक विसीख्षण के तीन विद्याले हैं अमर कंटक में सिवपूरी और लखना दौन में सौन चिडिया माधोर राष्टी उद्यान सिवपूरी में पाय जाती है सौन चुडिया आपकी माधव राष्टी उद्यांसिक पुरी में पाई जाती है 1 नवंबर 1981 को वारे सिंगा को राज पसू गोसित किया गया था माधविदेश का राज के ग्वालियर वनबेश से नियूनतम राज सिपराप्त होता है वनचेत के पिती बर किलूमीटर से मिलने वाला राजस सरवादिक होसंगाबाद वनबेश से मिलता है इमारती लकडी सरवादिक जवलपूर वनबेश से पराप्त होती है खंडवा वनबेश मेल लकडी की कटाई पर पिती बंद है पच्छमणी दोहजार उननीस सोडी दोहजार नो अच्छानक माल मत्विदेश चतिसकड दोहजार बारे में जी मंडल आरक्षे चितको युनेस्को की विस नेटवर्ग परमानता प्राप्त है पर्यावर्ण नियोजन एवं समनवे संगटन इपको मत्विदेश सोसाइटी एक्ट पंजीन एक्ट 1973 के अंतर पंजीकित संस्था है संगटन ने अपना कार पांच जून 1981 से आरम किया टाइगर फाउंडेशन सोसाइटी वन पराणी सरक्षण अदिनियों 1972 के तहर्ट 1997 से पिदेश के सभी टाइगर प्रोजेक्ट में टाइगर फाउंडेशन सोसाइटी जीश्थापना की गई टाइगर फ्रोजेक्ट के इंतरगत लाए गए उद्ध्यानों की संख्याच है काहना राष्टी उद्ध्यान, वादवगर राष्टी उद्ध्यान, फ्याच, पन्ना, सत्थपोडा और संजय राष्टी उद्ध्यान अब बात कर लेते हैं लोग मद्यपिदेश के राष्टी उद्ध्यानों की बारे में दुसक्त वाले बात करते हैं काहना राष्टी उद्ध्यान काहना राष्टी उद्ध्यान 940 पर किलूमीटर छेत में खेला हुए सबसे बड़ा सरवादिक महत्कुन है 1933 में अब भ्यारनर बनाए 1955 में काना राश्टी है काना राश्टी का पहला राश्टी उद्यान बना किश्नर मिरग और बेडरी प्रजाती का वारे सिंगा यहीं पाये जाता है काना राश्टी उद्यान में केप फारसान ने Highland of Central India में हालो घाटी मंडला और द्रांडेर ने Wild Animal Inn Central India में बंजर घाटी बाला घाट का वर्डन किया है जो दोनों ही काना नेशनल पार्क में है यह पार्क बाला घाट और मंडला में इस्तित है ठीक है? याद रखना काना किसली पार्क आपका बाला घाट और मंडला में फेला गए इस राश्टी उद्यान में हवाई पट्टी भी है काना टाइगर्स सरकारी सुभंकर सरकारी सुभंकर हासिल करने वाला देश का पहला टाइगर रेजर्प है सुभंकर का नाम है भोर सिंग वारे सिंगा फिर है आपका बांदावगर राश्टी उद्यान बांदावगर राश्टी उद्यान ये उमरिया में 32 पहाडियों से गरा है येसे 1968 में राश्टी उद्यान का दरजा मिला 1993 में प्रोएक एक्ट टाइगर में सामिल किया है वागों का गनत यहां सरवादिक है पिती आठ किलोमीटर में एक वाग है यहां सफेद सेर गोविंदगड रीवा में पाए जाते हैं फिर बात करते हैं पैंचराश्टी उद्यान इसकी स्थपना हुई 1983 में विश्वेंग के साथ अभ्यारन सरक्षन पर योजना में सामिल है यह छित बाड़ा और स्थिवनी जिले में फैला हुआ है ठीक है पैंचराश्टी उद्यान 1992 में प्रोजेक्ट टाइगर घुसित किया गया से इसका छित पल है 293 पर किलोमीटर यह राश्टी उद्यान मद्विदेश तथा महराश्ट की सीमा पर इस्तित है ठीक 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 है अपका पन्ना पन्ना राश्टी उद्यान 1981 में इसे राष्टी है उद्यान का दर्जा दिया है और 1995 में इसे प्रुजेक्ट टाइगर के इंतरगर सामिल किया है इसका चितफल 542 दसमलो 66 वर किलुमीटर है पन्ना अभ्यारन रेप्टाइल्स के लिए इस रख्षत है फिरे आपका सत्पोडा राष्टी उद्यान यह राष्टी उद्यान आपका हो संगाबाद जिली में पिदेश का पांच बार प्रुजेक्ट टाइगर है 1981 में राष्टी उद्यान के रूम में स्थापित हुआ था इसका चितफल है 585.7 वर किलुमीटर फिरे आपका संगे राष्टी उद्यान यह राष्टी उद्यान मद्विदेश के सीधी और 36 गड़ के कोरिया जिले मिस्ते थे विभाजन के पूब यह सरवादिक छेतफल वाला राष्टी उद्यान था उननीज सो अरतीस बर किलुमीटर था लेकिन वरत्मान मद्विदेश का इसमें चेतफल चारसो च्यासर दुसमलो चैसो संतावन बर किलुमीटर है 1981 में से राष्टी उद्यान केंद सरकार ने 2008 में पिदेश का च्छटवा प्रोजेक्ट टाइगर गोसित किया इसे इसका पुरान नाम है डूबरी संजाय राष्टी उद्यान का पुराना नाम है डूबरी अभ्यारण ठीक आंगे बात करें आपका है अंगला माधो राष्टी उद्यान यह राष्टी उद्यान आगरा मुंबई राष्टी है राजमार संख्या 3 पर पिदिश किसे पुरी जली में है इसे राष्टी उद्यान की स्थापन उन्नी सो अंठावन उन्सट में की गई इसी उद्यान में जार्ज कैसल उक्किला है इसमें सांक सागर जील भी है फिर आपका जीवासम राष्टि उद्यान 1983 में राष्टि उद्यान का दरजा मिला इसे यह मद्धिदेश का सबसे छोटा राष्टि उद्यान डिनोरी में इसका छेटफल है आप 0.27 वरकिल मिल है यह वनस्पती जीवासम को सनरख्चित करता है यह भारत के चार जीवासम राष्टि उद्यानों में से एक है तो रहे आपका वन विहार राष्टि उद्यान यह जीलों के रमडिये रमणिये इस्तल भोपाल में इस्तित है छेटफल की दृष्टि से यह मद्धविदेश का दूसरा छोटा राष्टि उद्यान है इसका छेटफल है 4.45 वरकिल मिटर इसमें मद्धविदेश के सभी प्राड़ी पाए जाते है यह 1989 में राष्टि उद्यान गोसित किया गया फिर है आपका ओकारेसोर राष्टि उद्यान यह र यह जिला है चेतफल बरकिल मीटर हुरों अ वो मरिया में इसका छित्पल 458.85oston km, यहा बाग तिन धुगा, चीतर सांबर, पाए जाते हैं, मादा हो आपका सिव्पुरी में है इसका छित्फलạt 375.22 कि यहां तिन्धुगा सांबर, चीतर पाए जाते हैं पन्ना है आपका ये पन्ना चतरपुर में है पांसोब्यालीस वर्ग किलूमीटर लगवग है टीक है लगभग माल लीजेए वरना 542.666 वर्ग किलूमीटर यहां वाग तिंदुजा चीतल सामभ गौड पाये जाते हैं संजय राष्टी उद्यान सीधी में इसका वर्ख चित्फल है 466 वर किलूमीटर, वाग तिंदुगा चीतल है, फैच हिंद्रा फिये दर्सिनी राष्टी उद्यान इस्तिवनी और चितबाड़ा में 293 वर किलूमीटर है इसका चित्फल, बांग वाग तिंदुगा चीतल ऊँवन विहार्, भुपाल में 4.43 वर किलूमीटर है, पधेश के सभी वन प्राणि यहां पाए जाते हैं, जीवास के मंडला डेड़ोली में 0.27 वर किलुमीटर, वानस्पती जीवास में इसमें, डायनासन राष्ट जीवास उद्यान, धार में 0.897 वर किलूमीटर है, डायनासोंर की जीवास में यहां पाए जाते हैं, ओंकारी सुर एक खंडवा में हैं, 293.56 वर किलोमीटर राजी के सभी मुक्ष वर निजीव यहां पाए जाते हैं, टी, बात करते हैं, बिसिक्स पसु या पक्ची हेतू अभ्यारन, यह पिर मुकब्यारन है, सनरक्चित चंबल राष्टी अभ्यारन आपका यह मुरेना में है, घड़याल और मगर यहां सनरक्चित हैं, सौन नदी अभ्यारन सीधी सैडोल में है, यह घड़याल और मगर मच्च आपके सनरक्चित हैं, कैन नदी अभ्यारन चतरपुर में है, घड़याल और मगर के लिए, सैलाना यदो έχए श्वकृई में करने कामादी में मंदविद्च यज़्जा को थिए में तो पच्मडी , आरक्षे चेथ। में पन्ना और पन्ना 2011 में टीर अब बात करते हैं हम लोग कुछ मत्पूर्ण मत्विदेश में पर्यावन सरक्षा सस्थान ये संगठन है इनकी स्थापना भरस है मुख्याला है उद्देश है पहला है पर्यावन नियोजन एवं समन्वाइ संगठन इपको इसकी स्थापना यू पिदूसन पर रोक लगाना इसका कार है आप्दाप्यबंधन सहन था निच नवमबर 1987 इसका भुपाल में मुख्याले इसकी स्थापना हुई ती याद रुखना 19 नवमबर 1987 प्राक्तिक एवं मानो जनित आप्दाओं की दुस प्रभावों को कम करना तर करना इसका मुक्त कारे हैं यह हैं आपके वन जीव अभ्यारन क्या है वन जीव अभ्यारन याद रखिए यह हैं आपके वन जीव अभ्यारन तो हम लोग इसमें बात करेंगे कि बल एक कहां कहां है नाम देखेंगे वजला ठीक है बाकी आप लोग देखते रहिएगा बगदरा आपका सीधी में, बोरी आपका होसंगबाद में, फैन आपका मंडला में, गांदी सागर मंदसौर में, गाटी गाओं क्वालियर, करेरा आपका सिपुरी, कैन गड़याल, अभ्यारन एक चतरपूर, खेवनी देवास से और, राष्टिय चंबल, मुरेना, नौरा द देही सबसे बड़ा है, ठीक है, आगे बात करते हैं, तरे पच्मडी आपका, नौरा देही की बास पच्मडी यह होसंगबाद में, पनपथा इस साइडोल में, कूनो पालन पूर इस सिवपूर में, पैंच इस सिवनी चिदवाड़ा में, राता पानी इस रायसेन सिवूर में, संजडूबरी इस सीधी में है आपका, सिंदोरी, रायसेन, सौन घड़या लप्यार है, इस सीधी चैडोल में, सर्दार पूर, इस धार में है आपका, सैलाना, रतलाम में, राला मंडल सबसे चोटा है, याद रखना है, इन दोर में, नौरा देही सबसे बड़ा था, राला मंडल सबसे चोटा है, और चा आपका, याद रखना है, और चा जो आपका है, यह पहले टीकमगर जिली में आता था, लेकिन जब से निवारी नया जिला बना हुए, बावन बावा, आपका तब से निवारी में आना लगा है, तो याद रखना, और चा अब आपका न बाड़ी में आता है ठीक है नरसिंगड ये राजगड में है दमोर रानी दुर्गावत्ती अब्यारन ये दमोर में गंगवग पन्ना ब्यारन ये पन्ना में केवनी ये देवास और सेवर में याद रखी आंगे हैं मंधाना मंधाता एक खंडवा में सुर्मेनिया एक खंडवा में काली बीत इब्यतूल कठी वाड़ा अली राजपूर मयूर अभ्यारन जाब हुआ काम्द धेनू गौप भ्यारन आपका हुआ साल रिया अगर मालवा नया जिला बना हुआ था इसी में तो ये था अपना ने संबंधिताあक का चयप्टर आंगे बात करें के खनी संपदा घं학 संपदा के बारे में लोग बात करें partir क्य pret तो चलिए हम लोग बात करें थे मद्रब्धिष सामान घ्रान की बारे में कि इसमें करेंगे हम लोग खनेज संपदा के बारे में ठीक है खनेज संपदा के बारे में याद रखिए आपके जितने भी चेप्टर खतम होते जा रहे हैं वो सभी मद्यपदेश सामान ज्यान के नाम से जो सुची बनी हुई है प्लेलिफ्ट में उसी में डले हुएं तो चलिए खनेश संपदा आविभाजित मद्धिदेश का खनेश उत्पादन में पित्थम इस्थान था आविभाजित मतलब आपका 36 गड़ जब मद्धिदेश में सामिल था तब तक आपका मद्धिदेश खनेज उत्पादन में फित्थम इस्थान पर आता था जैसा कि आपको पता है कि सन 2000 में आपका 36 गड़ मद्विदेश से अलग कर दिया गया था आगे बात कलते हैं मद्विदेश खनेज भंडारन की दिरिष्टी से संपन राज्य मद्विदेश का खनेज भंडारन की दिरिष्टी से देश में 30 राज्य स्थान है मद्विदेश में लगवग 30 विकार के खनेज फाय जाते हैं जिनमें से 20 का उत्पादन मद्विदेश में किया जा रहा है मद्ध पिदेश ने अपनी खनिज नीती सरफ फितम 1995 में घोसित की थी मद्ध पिदेश में खनिज नीती सरफ फितम 1995 में घोसित की मद्ध पिदेश राजिक खनिज निगम की स्थापना 19 जन्वरी 1962 में की गई मद्यपिदेश में खनेज निगम की स्थापना की गई थी 19 जन्वरी 1962 मद्यपिदेश मद्यपिदेश देश का एक मात राच्च जिसमें हीरा वसिलेट का उत्वादन होता है मद्यपिदेश ने अपनी दूसरी खनेज नी थी फर्स 2010 में खुशित की वित्य वर्स 2015 सुले में पिदेश का कोईला के सकल उत्वादन में राष्ट में 14 इस्थान था हीरा उत्वादन में पिदेश को राष्ट में एकादिकार प्राप्त हो होने के साथ साथ ताम एस्क मैगनीच एस्क के के उत्पादन में भी पित्थम इस्थान पर है हीरा उत्पादन में तो पित्थम इस्थान पर है ठीक है मद्धिपदेश पर लेकिन ताम एस्क और मेगनीज के उत्पादन में भी पित्थम इस्थान पर है रोग फॉस्पेट के उत्पादन में दुदिये स्थान पर कोईला एवं चुना पत्थर के उपादन में चतुर्त एवं तितिये स्थान पर है किरमसा ठीक खनिज रियास्तों की स्विकिति के कार मद्विपतिस गोण खनिज नियम 1996 की नियम 233 के उपादित किया जाते हैं वर्ष 2015 सूले में 1206 वर किलोबीटर भाग में सर्विक्षन मांचित तरण तथा 4353 मीटर वेधन कार किया गया मद्विदेश में देश के कुल मैगनीज का 18.47 पितीसत भंदार हैं मद्विदेश के बालागाट वच्छित बाड़ा में मुख मैगनीज उतपादक जिले हैं मद्विदेश के होसंगावाज जिले के आगर गाओं टंगिश्टन के लिए पिसित हैं चीमिन्नी मिट्टी का मूल नाम है केवोटी केवलीन जी है अगनी रोधी मिट्टी फायर के लिए से उच्छितामान सै इंटों का बनाई जाती हैं टॉल्क सबसे कठो और खने जे वॉक्साइड एलूमीनियम का आयस्त है हीरे कादिकांस उत्खन नेर्शनल मिनरल डवलमेंट कॉर्पूरेशन एम एन एमडीसी द्वारा किया जाता है पिदेश के जहागुआ जिले में रोफ फॉस्पेट के बंडार हैं मद्विदेश में सुर्मा का पादन जवलपूर में होता है आपका पिदेश में चूना पत्थर के विसाल वहंडार मौजूद है राजजद्वारा मद्विदेश गौड खनेजनियम 1996 में लागू किया गया पिदेश के बैतूल जिले में ग्रेफाइड मिलता है मद्विदेश की कोईला खान किस donor बिंद कल्ब की हैं मद्विदेश में बाला खाट जिलेगी भरवली खदान, ऐसिया की सबसे बड़ी खुली मौए की खदान है ठीक कोईले को कालाहीरा खहा जाता है याद रखना है आपको अहांगे यहाद बात करते हैं अगनी रोधी मिट्टी फायर क्ले के अधिक तर्ग कोईली की बन खानों से मिट्टी है फायर क्ले जो मिट्टी है यह 1600 डिक्री फॉरेन हाइट तामान तक सहन कर सकती है तक नहीं जलती है फायर क्ले फिदेश के जबलपूर सहडोल नर्सिंग पूर पन्ना में मुक्ता होता है केलसे साइट के उतकादन में पिदेश का दूती है स्थान है पिदेश का स्वहाख फूर सबसे बड़ा कुईला चेत है वुल्फ राम टंगिस्टन का अज़के मद्पिदेश के अमरकंटक को वॉक्साइड उतकादन में रेडू कोट उत्तर पिदेश कहा जाता है जिपसम मद्पिदेश के रीवा सेटोर जबलपूर जिले में पाये जाता है पिदेश के बैतूल जिले में टिन तराथ होता है गेलेना सीसा मुक एसक है मद्पिदेश का गेरू के उत्पादन में देश में पित्तम इस्थान पर है खनेज पिदेश के खरवोन जिले में उचिस्तरिय रोप फॉस्पेट का पदा चला है मद्पिदेश के फैल्सफाल जबलपूर और ट्रहडोल में पाये जाता है इसका उपयों मिट्टी के बर्तंत काच बनाने में किया जाता है कोरंडम ऐलूमिनियम का फ्राक्तिक ऑपसाइड होता है तावा अधिक्तम अगनेज कायंते सेलों से प्राफ्त होता है सतना की मजगावा खदानों से किते एक सो टन चट्टानों पर ग्यारत असंदों साथ केरेट हीरे मिलते हैं ठीक मद्द पिदेश में खोला भंडार की दरिष्टी से बिंद छेत विथमिस्तान पर है जब चूना पत्थर में 45 पितिसत से अधिक मेगनेसियम होता है तो इससे डॉलोमाइट कहते है डॉलोमाइट का फेव लोहा सापकन्ने में करते हैं विराइटिस खनेश सलफेड का मिस् साइड होता है टंगिष्टन का उपयोग वल्व का फिलामेंट बनाने में होता है कोईले को देव की जन्नी वसकती का पितीक माना जाता है तो आगे बात करते हैं पिदेश में कोईले कोईला छेत कि दो भागों में माटा गया है मध भारत कोईला छेत को दूसरा है सत-पडा कोईला छेत मध भारत के छेत के अंतिल पांट छेत सामूल है जो निमन्डे सें豪र्यूली सोहाग्फोर उमरिया को राज जोहिला कोईला चेत वो सत्पड़ा कोईला की चाल चेत हैं मोह पानी सायपूर तावा कानहन गाटी चेत फैंट गाटी चेत फिदेश का सोहाग पूर कोईला चेत सबसे बड़ा चेत हैं 4142 वर किलो मीटर चेत में फैला गुए है मद्विदेश में बिटू में नस्विकार का कोला सरवा दिख पाए जाता है सलीमनाबाद कटनी में इस्टोन पार्क विस्तावित है मजोली सीधी में सोने के भंडार मिले हैं जाबूगा के इलावा सागर चतुर्पूर से सामान सेड़ी तथा खरवोन से उच्छ सेड़ी के रॉक फॉस्पेट का पता चला है कोल बेड मेथेन का बंडा रिलाइंस इंडिस्टी ने सुहागपूर कोई लाचित में खोजी है पैटॉलियम खनेच तेल में मद्ध पिदेश में नहीं पाये जाता है सेरेमेटिक तथा रिफेक्टरी वाक्स जबलपूर पिदेश का सबसे फुरानी चीनी मिट्टी की बस्तुएं बनाने का कार खाना है पोर्ट रीच उद्यों के लिए ग्वालियर पिसित ग्रेफाइड को काला सीशा या पिलेम्बेवू भी कहा जाता है सबसे पहले हम बात करते हैं मैगनीज के बारे में देश के कुल भंडार का लगवक 18.47 मैगनीज आपका मद्ध पिदेश में पाय जाता है इसके सबसे बड़े भंडार हैं आपके वाला घाड जिले में दूसरे स्थान पर आपका छिरवाड़ा जिलाएं जाभूआ बाला घाड का मैगनीज खनिक सिष्ट 29 चटानों के साथ मिलता है मैगनीज उत्पा मुक्ता बाला घाड चिदवाडा जाभूआ जबलपूर मंदला से मिलता है भरवेली बाला घाड एसिया की सबसे बड़ी मैगनीज की ख़दान है भरव वेली बालाघाट में एसिया की सबसे बड़ी मेगनीज की ख़दाना है बालाघाट एवं छिदवाड़ा का मेगनीज जर्मनी वेटेन अमेरिका रोज को निर्याद किया जाता है मेगनीज के धातु काले रंग के प्राक्तिक बसम के रूम में धारवाड एवकी अवसाधी सेलों में पाई जाती है पिदेश के बालाघाट जली के अंदगर 21 प्रमुक मेगनीज छेत हैं मखेली वरवाली तरोडी वर बरजारी भरवेली नेमा रामरवा सेलवा आधी ख़़ाने पिसरते हैं मेगनीज की कुल खपत का लगवख 95 पिदीसत भाग धातु निर्माड में फ्योग होता है इसका दिकांस भाग इस पात द्योग में ततां कुछ भाग अन मिस्स धातूं के निर्माड में फ्योग किया जाता है इस पात बनाने के लिए लोहे और मेगनीज धातू का मिस्रन किया जाता है जिसे फैरा मेगनीज कहती है ठीए आगे बात करते हैं लोग बॉक्साइड बॉक्साइड एलूमिनियम का खने जैस के वंडार की दिरिष्टी से भारत में पांचवा इस्थान है मद्विदेश का वॉक्साइड मुक्ता जबलपूर सत्ना बालागाट मंडला सहडोल में मिलता है अपके पॉक्साइड की पिर्मुक्सरोद विंद एक की बालू सेलिका एवं क्वार्ट जाइट चटान है पॉक्साइड का सरफ्पतम खने नुनिस सो आठ में कटनी में किया गया था मद्विदेश में बॉक्साइड के अनुमानत बंदा 20 से 30 करोट रहें पिर आपका कोरंडम कोरंडम या ऐलूमिनियम का फ्राक्टिक ऑक्साइड है कटोर्था की छस्ठी से हीरा के बाल कोरंडम का इस्थान आता है या मुक्ता फीरा सिंग्रौली में पाये जाता है थ्रयाप का हीरा, भारत में सरबादिक हीरा मत्पिदेश में पाए जाता है, मत्पिदेश में हीरा पन्ना जिले की मजवागाओं बहेनोता, सतना चतरपो जिले के अंगोर आधी में पाए जाता है, पन्ना जिले में भोगन नदी घाटी से हीरे प्राप्त होते हैं, मत्पिदेश के च्छतरपूर जिली की वक्स वाहा तहसील के वंदेर में हीरे के भंडार मिले है इनका खनन आउस्टेलिया अधारित गिलोवल माइनिंग कमकनी रियो टेंटो करेवी फिर बात करते हैं चीनी मिट्टी के बारे चीनी मिट्टी चीनी मिट्टी का मूल नाम के ओलीन है मत्पिदेश में ये ग्वालियर नामोग पहाडी जवलपूर सतना सीधी सहडोल में पाई जाती है छिदवाड़ा और जवलपूर में गौडबाना योगंत की चट्टानों से उत्तम पिकार की चीनी मिट्टी मिलती है फ्रेचूने का पत्तर आर्थिक सर्वेक्षन 2017-2018 के इंसाल उत्पादन में मदविदेश का देश का में दूसरा इस्थान जवलपूर कटनी सतना सीधी क्वालियर मुरेना आदी में पाई जाता है इसका उपयोग सिमेंट बनाने में किया जाता है फिर बात करते हैं तांबा तांबा मदविदेश में एक मुखता आपका बालागाट के मलाजखंड में पाय जाता है इसका उपयोग बरतन विद्धूत करन आभूसंड आदी बनाने में किया जाता है पिदेश में उत्पादित तांबा राजिस्थान भेजा जाता है तांबा एस्क अगने और कायांतित सहलों की नसों में राप्त होता है बालाजलेग में बेहर तहसील के मलाजखंड चेत में 170 मीटर लंबी और 20 मीटर चौडी पेटी में 193 मैट्रिक टन तांबी की सुरक्षेत भंडार का पता चला है तांबी का उत्कन में हिंदुस्तान कौपल लिमिटर द्वारा किया जा रहा है बर्थ 2014-2015 में 24-8 लाग टन ताम एस उत्वादित हुआ बात कलते हैं लोह एस्क क्या है अगला है लोह एस्क मद्ध पिदेश में यह मुक्ता जबलपूर विदीसा और जैन साजापूर जहावगा में उत्वादित होता है इसका उप्योग आपका लोहा इस बात बनाने में होता है पिदेश के लोह एस्क को विसाखा पढ़ना बंदरगाय से जर्मनी एबं जापान को निर्याद किया जाता है पिदेश के 80-30 लोह एस्क भंडार 36 गर राज में चले गए है जब से अलग हुआ फिर है तापस है मिट्टी फायर के लिए 1600 डिग्री फॉरें हाइट तक नहीं जलती है इसका उप्योग भट्टियों की इट उच्छ तापस है वस्तु में बनाने में होता है यह जबल पूर नर्श्रिंग पूर छिदवाड़ा पनना हो सहःडोल में पाई जाती है फिर है आपका सौफर सौरी सौफ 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 स्टॉन इसके अननाम है टॉल्क एस्टी एटाइट यह जाबगा जबल पूर नर्सिंग में पाई जाता है इसका उप्योग पाउडर प्रेंट विजली का सामन प्रेयोक साला की मेजें आदी बनाने में होता है फिर है फैल स् यह जबलपूर छिदवाड़ा हो साइडूल में पाई जाता है इसका उप्योग मिट्टी के वर्तन और कांच बनाने में होता है मद्विदेश में इसका पिथम स्थान मद्विदेश संगमरमर पिदेश में संगमरर आर्की यू की चत्टानों से प्राफ्त होता है जबलपूर बैतूर सीवनी नर्सिंग पूर छेधवाड़ा ग्वालियर में पाय जाता है सुएथ संगमरमर आपका जबलपूर लाल पीला चीट-दार हरा संगमर वर आपका ग्वालियर میں मिल चमकीला खनिज है यह पुरानी अगनेवा कायंती चट्ठानों में मिलता है यह बित्वत का कुछालक है इस खनिज का उपयोग ऑस्थी विजली मोटर टेलीफॉन लाल टेन की चिमनी आधी के निर्बाड में होता है यह खनिज पिदेश के बाला गाठ छेदवाड़ा हो संग द्यों में होता है मद्यपदेश में गेजट भाइड आपका बैतुलजले में मिलता है अब बात करते हैं कोइला सब से मत्फून है आपका कोईला कोईला उतपादन में मद्यपदेश का चोत्रा इस्थान है एक राज में बिंद चेट के गोड़वाना कल्प में सरudsाधी को पॉली रिवा सेडूल उमरिया आधी जिलों में पाये जाते हैं इस बिंद्ध पिदेश कुवेला छित भी कहते हैं इसके अंतगर निम्न छित आते हैं सिंग्रोली छित यह मत्ध पिदेश का एक मत्वूर कुवेला छित है यह दच्छडी सीधी से दच्छडी मीरजापुल तक पचीस सो बर किलोमीटर छित में विस्तित हैं आगे बात करें कि इस छित में कोईले की परतें एक दसमलों पांच मीटर से दो मीटर हैं यहां की सबसे प्रमुक्त खानों में तिफ जरिया खाई नवा नगी परारी वह मुर्वा प्रमुक्त हैं थरे आपका सोहागपूर छित सोहागपूर सबसे बड़ा कोईला छित है जो दच्छडी रीवा कोईला छित के इंतर गाताता है इसका छित प्रमुक्त है परती चेत में बिस्तित है 18.7 करोट टन कोईली की संचित बंडार इसमें यहां की कोईली की तरहों की मोटाई है एक दसम्लाव पांस से दो दसम्लाव पांच मीटर तरहें आपका कोरार चित यह चेत उमरिया की लगवक 11 किलो मीटर उत्तर में इस चेत में एक दसम्लाव 0-2 से 2.4 मीटर तरहें मिलती हैं इस चेत का छितफल 24 वर किलो मीटर तरहें जोहला कोईला चेत यह चेत कोरार की दच्छन में वीर श्रिंग पुट पाली रेलवे स्टेसन की निकट है इसका छित फल 30 वर किलो मीटर है यहां कोईले की कुल 6 मीटर मोटी तहें मिलती हैं इस चेत की कोईला खाने कैमूर की सेमेंट फेक्टरी की दीन है फिरिया आपका सत्थ औरहा कोईलाचे सबोंट पर गचलाचे इस पिदेश में कोईलाचे की अरध वत्ताकार फेटी इस चेत में गोईले की तीन से तहें जों-की एक दसमलोव दो से एक दसमलोव आठ मीटर है इस पिदेश के इंतागत निम्न फ़त आते हैं मोज मोटी तहें से मिलता है फिर आपका साहपुर तावा चित यह बैतूलवा हो संगाबाद की बीच तथा तावा नदी की घाटी में मिलते हैं यहां की पाथर खेड़ा चित में तीन परते हैं जो क्रमसा 1.2, 1.8 तथा 1.5.9 मीटर मोटी फिर आपका कानन घाटी चित इसके अंत पर का दमुगा, कालिन, छपार, दोरवादी, नीमर केड़ा, पनारा, हेगन चित को सामिल किया गया है थिर आपका पैंच घाटी चित पैंच घाटी का कोईला चित कानन घाटी चित का ही भाग है यहां पर कोईली की तहें बरकुई चान मेटा परासिया तथा पैंच तक 18 किलूमीटर लंबे चित में बिश्टित हैं अब बात कर लेते हैं हम लोग मदपेदेश के खनेज और उनकी चित एक सार्णी के रूब में ठीक है यह खनेज हो गए आपके यह फिर मुक भंडार चित हो गए हैं सबसे फैले बात करते हैं लोग एस्क मंदला बालागाट जबलपूर बिजी सामें पाए जाते हैं मैगनीच आपका बालागाट छिदवाड़ा जबूगा खरगों टंगेश्टन आपका आगरगाओं होसंगाबाद सुर्मा जबलपूर ग्रिफ हाइड आपका बैतोर सीसा होसंगाबाद दजिया सिवपरी जबूगा जबलपूर बैराइट सूरजपूर टीकमगड देवा जबूगा जबूगा सिवपरी सीदी रीवा पलकोट बॉक्साइड फुटका करेरा कटनी अमरकंटक मैंट पार्ट में ठीक अब ध्रक आपका बालागाट छिदवाड़ा होसंगबाद जबूगा मंदसों घीया पत्तर टेलक ये बेड़ा घाट जबलपूर जबूगा नर चीनी मिट्टी केवलिन एक कट्टोली रीवा आत्री नावगाव क्वालियर छिदवाड़ा में चूना पत्तर आपका जबलपूर जबूगा धार सपना में एसवरस्टस डॉमो माइट डॉलो माइट ये आपका जबूगा में ताबा आपका मलाजखंड बालागाट सलीम नावाद होसंगाबाद वर्सागर में होईला आपका सहडोल छिदवाड़ा होसंगाबाद बैतुल से ग्रॉली में तिन आपका गोबंदपूर बैतूल में तिस आगे बात करें कोरंडम एप पीपरा परकोटा सीधी भोपाद में रॉक फोस्पेट आपका ज्याबूगा छितरपूर प्ष्थागर में गेरू आपका सतना पन्ना ग्वालियर जबलपूर में फैल इसपार आपका छिदवाड़ा जबलपूर सहडोल में डायसपोर छदरपूर में संग मर्मर जबलपूर सपेद बैतू सिवनी छिदवाड़ा ग्वालियर लाल पीला हराचीटदार केल साइट ये बढ़वानी में ठीक ये हैं आपकी विशिष्ट खदान छेत एक खनेज हो गए विशिष्ट खदान छेत होएं ठीक मेगनीज भरवेली वालागाट में वालागाट मलाजकन वालागाट कोईला सुहागपूर सहडोल चूना पत्थर मुडवार कटनी हीरा मजगा पन्ना बॉकसाइड अमरकंटक सादोल सौना सधी कटनी सॉबश फिलेडियम वैथूल मैं ग्रेपखाइड आक वैथूल में कोरंडम पीपरां परखोकौता सीदी में संग मरमर आपका भेडा घाट जबलपूर में फैल्पाल लम हेटां घाट जबलपूर में सॉपेट स्रहना आपका सिललखडी पेडा सब्सक्राइब करने हैं याद रखिए यह सभी पुराने आंकड़े में अभी जो नए आंकड़े आए हुए थे हम लोग आने देख लिए थे करेंट पेस वाले जो आपकी लेक्चर हैं मद्द विदेश से सम्मंदित उसी में डले हुए हमें बात करनी हैं ऐस उत्पादन में मद्द विदेश का भारत में पिथम हीरा में पिथम है सिलेट में पिथम है पायरोफायलाइट में पिथम है ताम ऐसक में पिथम है फेलसपार में पिथम है मैगनीज में पिथम है डाइसपोर में दूती है रॉक फॉस्पिट में दूती है चूना पत्थर में दूती है को खाने संपधा से संब्धिए और अब बात करेंगे आंगले लेक्चर में हम लोग परीवाहन से संब्धिए ठीक है आंगे देखेंगे हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मद्ध प्रदेश सामानी ज्यान के बारे में MP special को देख रहे हैं तो इसमें हम लोग अभी तक 15 चेप्टर खतम कर चुके हैं आपका 15 चेप्टर था खनी संपधा से संब्धिए ठीक है इसमें बात करने वाले हैं हम लोग परीवाहन के बारे में मद्ध प्रदेश के परीपेक्ष में परीवाहन को देखेंगे याद रखिए आपके जितने भी टॉपिक खतम होते जा रहे हैं MP से संब्धित वह सभी मद्ध प्रदेश सामानी ज्यान के डाम से जो आपकी प्लेलिट सूची है उसी में डले हुए ह तो चलिए बात करते हैं सडक परिवाहन मद्ध प्रदेश में सडक परिवाहन सडकों की दृष्टी से मद्ध प्रदेश का देश में पंद्रवा इस्थान है याद रखना है सडक की दृष्टी से मद्ध प्रदेश का देश में कौन सा इस्थान है पंद्रवा मद्ध प्र सर्वादिक लंबा पुल मद्विदेश का सर्वादिक लंबा पुल आपका तवानदी होसंगाबाद जिले में याद रखी मद्विदेश में सड़कों की दृष्टी से सर्वादिक घनत वाला जिला आपका सतना है सेवपूर में सड़क का घनन नियुनतम है सतना में सबसे अधिक है और सेवपूर में सबसे कम है सरवादिक सड़कें की सीधी जिले में है और सबसे कम है आपकी जाबुआ में ठीक है याद रखना है आपको क्या क्या मद्यपिदेश सड़कों की दृष्टी से देश में पंद्रवे स्थान पर है मद्यपिदेश का सरवाधिक लंबा पोल तावानपदी होसंगाबाद में मद्यपिदेश की सड़कों की दृष्टी से सरवाधिक घनत वाला जिला है सतना और राज में सडक घनत 19 किलोमीटर पिती 100 बर किलोमीटर है, जबकि राश्टी ये घनत 83 किलोमीटर पिती 100 बर किलोमीटर है, ठीक? मद्य पिदेश में यात्री और माल दोनों परिवान का मुख सादन सडक परिवान है, मद्य पिदेश में पक्की सडकों की लंबाई, कच्ची सडकों की तुला में अधिक है, राज जी की जीडीपी में सडक परिवान छेत की भागेदारी, वर्स 2011 बारे में 3.16 रही, वहीं र मद्यपिदेश सडख परिवहन नेगम की स्थापना 1962 में हुई मद्यपिदेश सडख परिवहन नेगम की स्थापना कब हुई तो आपको बता देना है 1962 में जिसे अब बंद कर दिया गया और अब निजीवस प्रवंधों को द्वारा अनुवन्द के आधार पर सिवाएं पिदान की जारी है विराज जिसे 20 राष्टी है राजमार कुजस्ति है जिनकी कुल लंबाई 4709 किलूमीटर जो कुल सडख का 5.30 पितीस है मत्विदेश आर्थिक सर्वेक्षन 2016-71 राज में से हुका जाने वाले 46 राष्टी है राजमार कुजस्ति है 7806 किलूमीटर है राज में NH3 राज में NH3 आगरा से मुंबाई सबसे लंबा राज की इमाग है 770 किलूमीटर है और NH76 यानि कि NH6 उदयपुर बांदा यानि कि 30 किलूमीटर सबसे छोटा राज माग है याद रखना है आपको NH3 सबसे लंबा राज माग है और NH6 आपका सबसे छोटा राज माग है वराणसीक से कन्या कुमारी राष्टी है राज माग NH7 पिदेश में लंबाई 511 किलूमीटर है या पिदेश का दूसरा लंबा राष्टी है राज माग है मद्द पिदेश में प्रांति है राज मारगों की संख्या 48 पिदेश में सबसे बड़ा प्रांति है राज माग है आपका चिल्पी से बड़ोधरा है परीवाहन विभाग द्वारां कम्प्यूटर रख करन की दिशा में पहल करते हुए विभाग के नाम से विबसाइट तेहार की गई है आंगे बात करें लोग पिदेश में बढ़ते हुए परीवाहन के पंजीकेंड की स्थी को देखते हुए परीवाहन नीती 2010 में लाए गए महलाओं के कल्याण की दिशा में निसोल्क डराइविन लाइसेंस बनाने की युजना आपकी 28 सेप्टमबर 2015 से प्यारम की गए चालक परीचालकों के कल्याण ही तू चालक परीचालक कल्याण बोर्ट का गटन 2015 में किया गया बीओटी मॉडल के अधार पर 24 परीवाहन जाच चौकियों को कम्पूटर राइच कराने की युजना है जिसे अधिकांस चौकियों का आधुनी के करन कर दिया गया ग्रामीट चंता के परीवाहन की सुरक्षा को द्यान में रखते हुए मुकमंत्री ग्रामीड परीवाहन सेवा का सुवारम किया गया वसिस्टेंड नोक उन्यन के लिए मध्धिदेश इंटर सिटी ट्रांसूर्ट अथॉर्टी का गठन किया लोग सेवा गारंटी यह उजना के देथ परीवहन विभाग की 11 सेवाओं को अधी सूचित किया गया बाहन मोटर यान अधिनियम 1980 में प्रावधानित निर्धारित समझ में बाहनों के मार्क पर चलने की दिरिश्टी से डीलर Point Registration System ग्वालियर एबं इन दौर में प्यारम किया जा चुका है केंद सरकार द्वारा पंडुरना जिलाचे दवाड़ा में डराइविंग टैनिंग स्कूल फिटनेस सेंटर का निर्मार किया गया प्यदेश में लोक निर्मार विभाग द्वारा संदारे सड़कों की लंबाई 2016-17 में राष्टी और राजमार्गों की कुल लंबाई 7806 किलो मीटर रही मुख मंत्री जिला मार्गों की लंबाई 2016-17 में 20,412 किलो मीटर रही याद रुखिए ये सरविक्षण आपके 2016-17 के हैं हम लोगोंने 18-19 की बाग कर ली थी तीर 19-22 करेंट आया है 19 का आपका उसमें जाकर देख सकते हैं हम लोगोंने 2019-19 का MP का पूरा करेंट अपियस पढ़ा हुआ है और वो आपका मद्विदेश करेंट अपियस के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट रुची है उसी में पूरा डला हुआ है तीर आंगे बात करते हैं मनरेगा के अंतरकत सुदूर ग्राम संपर के वं खेट सड़क यूजना से 9581.88 किलोमेटर लंबाई के 13,499 सड़कों को कार्व प्रगती है तरकती रहते राज में सरवाधिक लंबाई वाले तीन नेशनल हाईवे हैं NH3, NH7 और NH12 राज में सबसे छोटी लंबाई वाले तीन नेशनल हाईवें NH76, NH27, NH26A राज में 2005 को सड़क वर्स के रूम में मनाए गया अब बात करते हैं हम लोग आगे फिर्धान मंत्री सड़क योजना के बारे हैं यह योजना बहुत ही मत्त पुन है पिर्धान मंत्री ग्राम सड़क योजना ग्रामीड अर्थविष्था के सुधार एवं विकास ही तुव दिसंबर 2000 से फिर्धान मंत्री ग्राम सड़क योजना क्रियान बित की जा रही है जिसके अंतर सामान छित में 500 या इससे अधिक तथा आधिवासी चेत्रों में 250 या इससे अधिक चंसेंक्या वाले संपर्ग भीहीन ग्रामों को वारे मासी सड़कों से जोडने तथा अन्य जिला एवं ग्रामीड मारगों का निर्मार उन्नेन का कार किया जता है याद रखना है आपको सामान छित में जहां कि आधि 500 या अधिक है और आधिवासी चेत्रों में 250 या इससे अधिक है वाले चंसेंक्या वाले संपर्ग चेत्रों को वीहीन ग्रामों की वाहर मासी सड़कों से जोडना है योजना के आंसिक वित्व पोस्रण है तु भार सरक अधिकार द्वारा एसीन विकास बैंक एडीवी से रेड़ की सायता ली गई है इसे उजना केता है त्यारम से दिसंबर 2016 तर कुल 63,614 किलोमीटर लंबाई की 15,343 तथा 131 बड़े पोलों का निर्माण का कारप कूर्ण करते हुए 17,716 करोर रोपेखा ब्या किया गया इसम में जाकर क्योंकि वही जरी हुई जाती है मोकमंत्री गिराम सडक योजना की बात करें तो सामान चेत में 500 और आधिवासी चेत में 500 से कम आबादी कि समस्त राजस ग्रामों को सिंगल कनेक्टिविटी द्वारा पुल पुलियों सहत वारे मासी संपर्क ये योजना का सुभ मोकमंत्री गिराम सडक योजना में विस वैंक और एसी एन इंट्रेट्टेक्चर डबलम्मेंट बैंक की साहता सी 10,000 किलोमीटर सडकों का उन्नेन किया गया और प्रोजेक्ट ही खुल लागत 3,000 करो रुपे अनुमाने थे और 2017-18 में 200 करो रुपे का प्रावधान है इसमे मुखमंत्री गिराम सडक योजना के इंतगत 400 करो रुपे तथा राजी गिरामीड सडक कनेक्टिटी के लिए 146 करो रुपे तुराधान किया गया था यह आर्थिक सर्विक्षन 2016-17 अब हम लोग बात कर लेते हैं मद्विदेश से गुजरने वाले मद्विदेश से गुजरने वाले राष्टी यह राजमारगों की लंबाई यह राष्टी यह राष्टी यह राजमारगों कहां से कहां तक जाते हैं और यह लंबाई आपकी तो हम बात करेंगे कहां से क्या जाते हैं आप बाकी लंबाई यह आप देखते रहेगा त्री यह आपका आगरा मुंपई वाय अंदौर एन्नेश थ्री की सबसे जान दलंबाई यह याद रखिए यह आपका बराण से जवलपूर नांकुर कन्या कुमारी यह आपका जैपूर जवलपूर वाय कोटा राजगर भोपाल तरह जवलपूर सेगमा सेमा न्ह 25 लखनवकानपूर जहांसी सीवपूरी न्ह 26 जहांसी लखना दौन वाय सागर न्ह 27 इलावाद मज़गाँ NH-59 अर्हम्दाबाद जावुगा धार घाटा बिलोद इंदोर NH-59A इंदोर बैतुर NH-69 अब्दुला गंज होसंगबाद बैतुर मोलताई नांगपुर NH-75 ग्वालियर जहासी खजुराओ चतरपुर पन्ना सत्ना रीवा राची NH-75A रीवा रेड़ कोट डालतन गंज राची NH-76 फिंडवाला ओदैपुर सिवपुरी चित्तोडगर कोटा जहासी इलाबाद NH-78 कटनी सहडोल अमिकापुर जस्पुर गुमला NH-86 कानपुर चतरपु साधर भोपाल NH-86A भोपाल विदी सागर NH-92 भोगाओं ग्वालियर और आँगे बात करें NH-26 NH-12A है आपका जवलपुर से जहासी और NH-26A है सागर भी न NH-26A भी है नरसिंगपुर सावनेर ठीक है आँगे अब बात करें हम लोग रेलवे की बारे में किसके रेलवे की बारे में ठीक है पिदेश में सबसे पहला रेलमार्ग 1865 में पिदेश में मद्द पिदेश में सबसे पहला रेलमार्ग आपका 1865 में इलावा से जवलपुर बनाए गया था रेलवे जौन मद्द पिदेश में एक मात रेलवे जौन आपका जवलपूर में जो 1 अपरेल 2003 से कार कर रहा है या पश्चिम में ही मद्द रेलवे के अंतर गाता है इसके पश्चिम मद्द रेलवे के अंतर गाता है रेलवे जंक्सन आपका भोपाल बीना ग्वालियर इंदोर इटार सी जबलपुर कटनी रतलाम और जैन प्रमुक रेलवे जंक्सन है इटार सी सबसे बड़ा जंक्सन है रेलवे मुख्याल है पिदेश में रेल सिवा आयुक का मुख्याल है बोपाल में राज में बोपाल रतलाम और जैन इसके छेतरी है रेलवे मुख्याल है आगे बात करें हम रेल लाइन की, तो मद्ध पितेश में रेल मारगों की लंबाई 4930 किलोमीटर है, जो देश की रेल लंबाई का लगवग 10 वितीसात है, राज में ब्रोड गेंच, नेरो गेंच, मीटर गेंच, तीनो तरह की रेलवे हैं, मद्ध पितेश में रेलवे की सेवा हैं, मद्ध रेलवे, पश्चिम रेलवे, दच्छन पूर्व रेलवे, पश्चिम मद्ध रेलवे, उत्तर मद्ध रेलवे हैं, बीना कटने, विलासपूर रेलमार्ग, कोला परिवान के लिए पिसिद्ध है, पितेश की रेलवे लाइन 5 जौनों में आती है ठीक है अब बात क्या करें आंगे आठ फरवड़ी 2008 को पिधान मंत्री ने 200 किलोमीटर लंबी दाहोद इंदोर वाया जहाँ हुगा तथा 152 किलोमीटर लंबी उधरपुर घाठ रेलवी लायन का उदगाटन किया वोपाल एक्सप्रेश आईएसो 9001 परमाडपत प्राप्त करने वाली देश की पहली ट्रेन है हवीबगर रेलिवे स्टेशन आईएसो प्रमाडपत 9001 प्रमाडपत प्राप्त करने वाला राज का एक मात रेलिवे स्टेशन है रीवांचल एक्सप्रेस को आईएसो 14001 प्रमाडपत पितान किया गया है 26 अपरेल 2013 को टीकमगड़ लेको भी रेल से जोड़ दिया गया है ठीक है इससे पहले यहां रेलवे की विवस्था नहीं थी 26 अपरेल 2013 से टीकमगड़ में भी रेल की सेवा हो गया उपलोग ग्वालियर से सेवपोर के बीच करीब 200 किलमीटर लंबे रेलवे टेट पर अभी भी नेरो गेज गाड़ी चलती है बद्द है mine railway Koush Factory आपका भोपाल में है याद रखना है पिदेश के बुध cambi सेवर में रेलवे से ले पर बनाने का कार खाना है रेलवे इंजिनर बाड़ का कारखना आपका गोपाल में है पिदेश में महोबा खजवरा हो रेल सेवा फरवरी 2008 में प्यारम की गए मत पिदेश से गुजरने वाले रेल मारगों की बात करने तो दिल्ली आगरा गवालियर गोबाल एटारसी मुंबई दिल्ली रतलाम इसक्ते लिच्टा, मुंबई एटारसी जवलपूर कटनी पूल का था मुंबई इटारसी जवलपूर कटनी इलावाद दिल्ली मुंबई बीना भुपाल एटारसी है अधरा बाद चयांड नागए यह आपके मद्विदेश से गुजनने वाली रेल मार्ग है बात कर लेते हैं कुछ मद्विदेश में रेलवे पितिश्ठान है उन्हें भी देख लेते हैं इनसे कईवार पुष्चन डारेक पूंच लेते हैं कोच रेपेयर वर्क्सोप आपका बोपाल निसांतपुरा में हैं रेलवे स्प्रिंग कार खाना आपका ग्वालियर सिथौली में हैं बैगन रेपेयर वर्क्सोप आपका सत्ना में हैं एलेक्टिक लोको सेड आपका कटनी में हैं एटारसी में डीजल लोको सेड आपका कटनी इटारसी में है, railway recruitment port आपका भोपाल में है, railway sleeper बनाने का क्या रखाना आपका वन खेड़ी बुधनी में है, railway रसोई ग्रह इटारसी में है, पश्वी मत्रेलवे का जौन आपका जवलपूर में है, डीजल लोकोमोटिब सेयंद आपका सेरफोर सेवर में है, डीजल इंजन सेयंद आपका इंदोर में है, याता यात पर सीक्षण सहस्तान आपका भोपाल में है, वाहन पर सीक्षण स्कूल आपका इंदोर में है, ठीक है, यहने याद रखना आपको, ठीक है, आँगे अब बा मत्रपिदेश में पांच नगरों में इंदौर भोपाल ग्वालियर जवलपुर खजराओं में इंडियन एयरलाइन एबं बायुदूद की नेमिस सेवाओं से जुड़े हवाईड़े हैं अंतराष्टिय हवाईड़ा परितमान में खजराओ और भोपाल है और आपका याद इंदौर भी अब हवाईड़ा अंतराष्टिय हो गया है ठीक है तीन हो गया है भारतिय सेना की हवाईड़े हैं आपकी ग्वालियर भायू सेना और नीमच गेरिसन इंजिनरिंग महू की सुरक्षबलों की हवाईड़े हैं आपके टेकन पूल ग्वालियर में सिवपुरी भारत ते बस सीमा सुरक्षबल की है राज में 24 हवाईड़े हैं लेकिन क्रिमोख हवाईड़ों की संख्या गया रहे हैं राज में भायू सेवा इंडियन एयरलाइन वायुदूत और सहारा एयरवेज दे रही हैं कहाना किसली राज का एकमात राष्टिये उध्यान है यह ह बादाओगर राष्टियूद्यान में हवाईबाठ्टि निरवाणा धीन है कर एक एक कई बार इस से भी कई बार पीचले ता है काना किसली राज का यिकमात राष्टियूद्यान है जह हभाईड़ों गडर में मथ्यवाईडन धीन मदुद इस पिदुत मंडल की हवाईड बेतुल में मद्विदेश ने वर्स 2011 में प्रमुक सेरों के लिए एयर टेक्सी सेवां सुरूं की थी भोपाल के हवाइड़े का नाम राजा भोज अवाइड़ा है रख दिया गया मद्विदेश के ग्वालियर हवाइड़े को अंतराश्टी एक तर बनाने की गोश्णा की गई है तो यह था आपका परीवहन से संब्सक्राइब आँगे लोग बात करेंगे संचार विवस्ता से संब्सक्राइब मद्विदेश के संचार को देखेंगे संचाव बिवस्ता को ठीक है आइंगे है नमस्कातू दोस्तों दो चलिए हम लोग बात कर रहते माद्यपिदेश सामान और इए तो इसमें लोग ने लाश्ट लेक्चर में बात किया है Forte कि इसमें बात करेंए हम लोग संचारक की बारी में आद र schology देख लेक्टरह स भी मत्गदेश सामान ज्यानने के नामि को आपको संवखिए उसे में ड़इन है तो संचार समारच्प्थ पत्ति काएं देखते हैं फहले हम अ मद्यपेदेश में पत्तिकार्टा की सुरू उर्दू भासा से हुई क्या पूछेगा मद्यपेदेश में पत्तिकार्टा की सुरू आट की सुरू भासा से हुई तो आपको क्या बता रहें नहीं उर्दू ठीक है पहली हिंदी मासिक पत्ति का आपकी 1915 में इन्दौर से निकली, क्या? पहली हिंदी मासिक पत्त रखका आपकी कहा से निकली और कब? इन्दौर से निकली थी? 1915 में मद्धिदेश का पहला समाचारपत अखवार ग्वालियर आपका 1840 में निकला ग्वालियर से किस भासा में था उर्दू में मत्विदेश का पहला समाचारपत का नाब था अखवार ग्वालियर यह 1840 में निकला ग्वालियर से उर्दू भासा में था यह सप्ताहिक समाचारपत था फिर आगे 1848 में मालवा अखवार इसके संपादक थे पंडित प्रेम नारायन इन्होंने इंदूर से इसे पेकासित किया और हिंदू और उर्दू का पहला सप्ताहिक अखवार था याद रखना है मालवा अखवार आपका इन्दूर से निकला इसके संपादक थे पंडित प्रेम नारायन इक निकला आपका 1848 में वो हिंदी उर्दू दोनों भासाओं में था यह सप्ताहिक अखवार था राज का पहला विसुद्ध उर्दू भासा का समाचारपत दिल्ली अखवार 1852 में इन्दूर से प्रेकासित हुआ ठीक मद्धपितिस की पिथम हिंदी मासिक पत्ति का नव जीवन थी जो 1915 में प्रेकासित हुई ठीक याद रखना है पिथम हिंदी मासिक पत्ति का क्या थी नव जीवन एक प्रेकासित हुई 1915 में मद्धपितिस में प्रेकासित पत्ति का वसुधा थी जिसके सथापक थे हरी संकर परशाई 1833 में ग्वालियर गजट का प्रेकासन प्यारम हुआ जो हिंदी और अंगरेजी दोनों भासाओं में प्रेकासित होता था सन 1905 में इसका नम बदलकर ग्वालियर इस्टेट कर दिया गया मद्धपितिस में सरबादिक समाचार पत्ति आपके भौपाल से निकलते हैं मद्धपितिस में सरबादिक फिसार संख्या वाला समाचार पत्त कार आपका द्यनिक भास कर रहे पिदेश के दूसरे समाचार पिसार संख्या वाले समाचार पत्त में नई दुनिया का प्यकासन मार्च जून 1947 को इंदोर से तारह हुआ मद्धपितिस में एक खेल पत्ति का आपकी खेल हलिचल के नाम से इंदोर से पिकासित होती है जिसका पिकासन नई दुनिया द्वारा किया जाता है किस दुनिया द्वारा पिकासित किया जाता है मद्धपितिस का पिथम हिंदी देनिक समाचार पत्त नवजीवन के नाम से सन 1949 में इंदोर से पिकासित हुआ मद्पिदेश का पित्थम हिंदी सना देनिक समाचारपत नौजीवन के नाम से 1949 में इंदोर से पिकासित हुआ था 1873 में इंदोर से होलकर सरकार गजट और जबलपूर से जबलपूर समाचारपत पिकासित हुआ ठीव आगे बात करते हैं सन 1887 में रीवा से भारत भराता सन 1887 में रीवा से भारत भराता का पिकासित आरम हुआ जिसे मद्पिदेश का पित्थम राजनितिक समाचारपत कहा जाता है इसके पिकासक थे लाल बल्लियो सींग वर्कमान मद्विदेश में सबसे पुराना समाचारपत आपका मद्विदेश संदेश है जो पूर में जयाजी प्रताप के नाम से ग्वालियर 1905 में पिकासित हुआ था ग्वालियर से मद्विदेश माध्यम के द्वारा रोजगार एवं निर्माण समाचारपत का पिकासन किया जाता है मद्विदेश में माखनलाज चतुरवेदी पत्तिकार्ता विस्विद्ध्याले की स्थापना 16 जून 16 जन्वरी 1991 गो भोपाल में की गई थी मद्विदेश में माखनलाज चतुरवेदी पत्तिकार्ता विस्विद्ध्याले की स्थापना 16 जन्वरी 1991 में भोपाल में की गई थी 19 जून 1984 गो भोपाल में माधव राय सप्रेश मित्ति समाचारपत संग्राले की स्थापना की गई थी पत्तकारभवन भोपाल तथ है जवलपूर में हैं पत्तकार भवन अपकी भोपाल में है और जवलपूर में है मत्त्तपदेश में सब इंक्या बंजिलों में ी याद रखे आप बाबन चिली हो गए ठीक है निबाडी भी नया जिलाब बन गया है ठीक है आंगे बात करते हैं राज्जी से मराठी का पहला अखबार मराठी का पहला अखबार आपका पूर्ण चंदुदै एक नवंबर 1860 को प्यारम गए यह वासुदेव बल्लार मोडी के संपादक में इंदोर से निका संपादन में जबलपूर समाचार का प्यारम गए यह दोई भासी मासिक अखबार था जो हिंदी और अंग्रेजी में चपता था माखनलाल चतुरवेदी के संपादन में करंबीर कप पहले 1925 में जबलपूर से फिर 1935 में खंडवा से याग रखना माखनलाल चतुरवेदी क जबलपूर उसके बाद 1935 में खंडवा से मद्पिदेश का पिथम दैनिक समाचारपत प्रकास यह आपका 11 जून 1923 को बुंदेल खंड के सागर से माश्टर बल्देव पिसाद संपादक थेज़के तीज़े फिर है आँगे आपका मत्पिदेश का पिथम यह देखी लिए हैं पिकास था पद 11 जून 1923 को बुंदेल खंड के सागर से माश्टर बल्देव पिकास पिसाद के संपादन में पिकास सित हुए 1930 में द्वार का विरसाद मिस के संपादन में जवलपूर से दैनिक लोकमत निकला इसे उस समय का संपूर्ण समाचारपत माना जाता था पहल पहल पत्तिका का जवलपूर से अंकट पत्तिका का पिपरिया से न्या विकल्प का विदीशा से और वाड़ी का प्रिकासन एंदौर से वुआ था चलिए बात कर लेते हैं बरतमार में प्रिकासित पिर्मुक पत्तों की बारे मद्धवदेश के ठीक है यह स्थान है एक पिर्मुक पत्त है उज्जेन की बात करें तो उज्जेन से प्रजादूत दैनिक वासकर विक्रम दरसन अवंतिका ब्यापारिक रिपोर्ट विगेडिय अगनिवार जलती मसाल आदी प्रिकासित होती है और सत्ना से आपकी सत्ना समाचार नेशनल टूडे निवच देश बंदू सोदेश भासक आदी कटनी से भारत भालती दैनिक मद्ध प्यदेश केश्री महाकौसल जन मेजय और दमोय से आपका कलतब निकलता है चतरपुतिस किश्न क्रांती जनहित दर्सन टीकमगर से ओर्षा दर्सन मंद्ध सोन से धर्ज केतिमान दसपुर दरस्मिय चेत्रिय समाचार बढ़वानी से आपका निवार एक्सप्रेस मुरेना से योग पेड़ेता दैनिक मद्ध राज चंबल बाड़ी यह आपकी मुरेना से निकलते आगे बात करते हैं वालाघाट से आपका विस्सूर वालाघाट टाइम्स सेहडोल से आपका सेहडोल टाइम्स समय धैनिक मद्ध विदेश यह आपकी सेहडोल से दतिया की बात करें तो अंजाम और दतिया टाइम्स निकलते हैं नीमत से नई विद्या और अमेड अम्रत मन्थन रदलाम से आपका चेतना वुर्हानपूर से वीर संत्री इंदोर से दैनिक भासकर नई दुनिया सर्देश नौभारत फ्री एक्स्प्रेस अगनीवार लोगस्वामी चोत्रा संसार प्रभात किरन निउश्टूडे राज एक्स्प्रेस विष्द भहमड पद्धिगा यह आपकी इंदोर से वुपाल की बात करें तो नई दुनिया दैनिक भासकर नौभारत दैनिक जागरन राज एक्सप्रेस सा प्रिंटास यह आपके वह पाल से जबल कुप्फोर की बात करें तो नभीन दुनिया देश बंदू लोगसेवा नर्वदा जोती सोतंतमत नव भारत और अगदू ग्वालियर की बात करें सोधिस वासकर लोगपत भारत भूमी ग्वालियर समाचार निरंजन चंबल वाणी लीवा से आपका आलो और जागरंग जागवा से आपका पिसारंग एत्याक के पिर मुख समाचार बात करें मुख आकास वाणी केंद और इनकी स्थापना बर्स इन दौर में मुख आवा आकास वाणी केंद की स्थापना वी थी 22 मई 1955 बहुपाल में आपकी 11 एक्टूबर 1956 ग्वालियर में 15 अगस्त 1964 को जवलपूर में 6 नवंबर 1964 छतरपूर में 7 अगस्त 1976 रीवा में आपका 2 अक्टूबर 1977 सागर में आपका 1995 ती याद रखिए आगे बात करते हैं आकास वाणी प्रदेश में आकास वाणी के अंदों की संक्या लगवग 26 है भोपाल में विग्यापन पिसारण सेवा प्यारम इसका प्यारम हुआ था 1975 में रेडियो पिसारण की सुरुआद 1955 में इंदोर से हुई ती पिसारण की दिर्ष्टी से सबसे अधिक छमता वाला आक प्रास वाणी के अंदाव का इंदोर है वाजत्मार में मद्विदेश में तीन निजेचेत की एफम सेवा कारगत हैं जिनमें पहला रेडियो मिर्ची 2006 में मद्विदेश में बरतमार में लगवक 78 रिले के अंद हैं मद्विदेश में अप्रेल 1922 में डाक्तार परीमंडल गटित हुआ जिसका मुख्याल है आपका नांगपूर में था पहले इसे 1965 में इस्थान नांतित करके गोपाल में इस्थाबित किया गया है ठीक है बात करते हैं दूर संचार दूरदर्शन उसके बाद दूर संचार देखेंगे दूरदर्शन सन 1975 में मद्विदेश में प्राइपुर केंद वर्दमाद 36 सिद्धी गई थी 1982 में ACR के समय इंदौर भुपाल में प्रेसारण केंद स्थापित हुई उच्छ सक्ति ट्रांस्मीटर आपका भुपाल इंदौर गौालियर जबलपूर में कुल 10 नहीं लगवाग ती मद्विदेश में दूर दर्सन इस् साम सौर गोज्या से चलने वाला तीवी सौर्वा ग्राम Solomon लगाया गया प्रेस्देश सिद्रो बोफाल में कर्द कि अस्था किए बात करते हैं दूर संचार क्या दूर संचार टेलीफोन राज में टेलीफोन मत्विदेश राज में दूर संचार सेवाओं की सुरुआत उननीस सो चुहतर में फूई थी माना जाता है कि सन 1856 में सबसे पहले राज जी के भौपाल बज्जवालपुर में टेलीफोन सुगदाएं उफलक दमीज है ठीक है पिदेश में टेलीफोन के अंदों की संख्या लगवग 2424 है पिदेश में दूरदेशन ट्रांस्मीटरों की संख्या लगवग 64 है मत्व गेर्टल के नाम से ट्यारम की गई टेलीफोन सेवा देश की पहली निजी टेलीफोन सेवा की एंदर की आप इस की संचाज से संबंदित जो मत्वब नेगे बात करेंग जुच़स सिक्छा के आयाम मत्वब पिदेश की अरचेまぁमकेला। कि नमस्का दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे मद्विदेश सामानी ज्यान की बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग बात कर चुके हैं 17 चैप्टरों के बारे में में खतम कर चुके हैं 17 चैप्टर था आपका संचार विवस्ता से संबंदि मद्विदेश के परिवेक्च में संचार विवस्ता से संबंदि इसमें बात करने वाले हम लोग सिक्षा के आयाम याद रखिए आपके जितने भी MP स्पेशल से संबंदि टॉपिक खतम होते जा रह देखा हुआ है तो वो सभी लेक्चर मिल जाएंगे आपको मद्विदेश करेंट विए 2019 के नाम से ठीक है उसी में डले हुए है याद रखिए इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यह आंकड़े आपके बदलते रहते हैं तो उसमें जो करेंट में आकड़े थी उनके बारे में लोग ने देख लिए था यहां से बात करते हैं हम लोग वर्स 2011 की जनगरना के अनुसार पिदेश की साखचरता दर 70.6% है जो राष्टी होसत से कम है वर्स 1991 में मद्विदेश में महिलाओं की साखचरता दर 29.4% थी जो 2001 में 50.3% और 2011 में 69.2% हो गई इस तोरान पिदेश में साखचरता दर पुर्सों की 1991 में 58.5% थी जो 2001 में बढ़कर वई थी 76.10% 2011 में 58.7% हो गई कि याद रखिए मद्विदेश में कुल साक्षरता साक्षर व्यक्तियों की संख्या है चार करोड़ 28.59.199 जिसमें से पुरुस हैं 2.59.54.328 मेला हैं सत्रहलाग सरसथ हजार चालसो छहसो चौनसर ठीक 211 की जनकर व्यक्तियों की संख्या है मद्विदेश में सरवादिक साक्षरता आपकी जवलपूर में हैं 1.80.1.30 कितनी है? 1.80.1.30 सरवादिक साक्षरता आपकी जवलपूर में हैं इनी से पॉइंट पूछे जाएंगे कि कहां क्या है मद्विदेश में अली राजपुर जिले कि साक्षरता दर्स सबसे कम है कितनी? 36.1.30 सबसे जानद आपकी जवलपूर में है वो सबसे कम है अली राजपुर मद्विदेश का इंदोर जिला मद्विदेश का इंदोर जिला पूरुस साक्षरता में पिथम इस्थान पर है जबकि महला साक्षरता में पिथम आपका भुपाल है पूरुस साक्षर्टा में आपका इंदोर जिला पहली नमबर पर महलाओं में भोपाद भोपाद जिला की महलाओं की साक्षर्टा है 74.9% जबकि सबसे कम महला साक्षर्टा बाला जिला आपका अलीराश को रहे 30.3% गाउं की बेटी योजना अंतरकत वर्ष 2016-17 में माय-दिसंबर 2016 तक 28.25,000 चात्राएं लावान भी थुई है उटसे ठीक है फितिमा किरण योजना अंतरकत 2016-17 माय-दिसंबर 2016 तक 3.38,000 चात्राएं लावान भी थुई डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर राष्टी है सामाजिक विज्ञान संस्तान महू इंदौर में इस्तित हैं कहां हैं महू इंदौर में जिसे 14 अप्रेल 2015 को विस्विध्याले का दरजा दिया गया है मद्विदेश की धार्मिक नगरी और जैन में देश की पहली डेजाइन यूनिवरसिटी इस्ताफित की गई यह 2016 में फ्यारम होगी 2016 में फ्यारम हुई है भारतिय प्रवंदन संस्थान इंडियन इस्टिट्यूट और मेनेजमेंट अकेडमी आप इंजिनिरिंग एंड एजूकेशन रिसर्च सेंटर पूरे से से तीन सो पच्चास करोड की लागत इस्थाफित करेगा भारतिय प्रवंदन संस्थान इंडियन इस्टिट्यूट और मेनेजमेंट आई आई एएम की स्थापना 1996 में इंदौर में की गई थी जो देश का छटे नंबर का मेनेजमेंट संस्थान है निसुल की वन अनिवाज सिक्चा गधिकार अदीनियम 2009 पिदेश में एक अप्रेल 2010 से प्रभाव सील हुआ है पिदेश में कैंद्रिय सहता से वर्स 2010-11 में नो नवीन पॉलिटेकनिक महविद्याले दतिया राइसिन कटनी अनूपूर मंदसौर अली राजपूर साजापूर देवास उमरिया में प्यारम किये गए वर्स 2011 बारे में साथ नई पॉलिटेकनिक महविद्याले जतारा पवई सेंद्वा नसरोला गंज एटारसी राजगर सेरोंज में प्यारम किये गए मद्विदेश में उच्च सिक्षा छेतर में मद्विदेश विश्विद्याले दिनियम 1973 पारिज किया गये था एसीया का पिथम फिजीकल कॉलेज लच्छी मिवाई कॉलेज आपका ग्वालियर में है भोपाल में इसकी छेतरिय के अंद्वे याद रखना है कईवार पूच लिया एमपी एसिया का पित्थम फिजीकल कॉलेज लचिमी वाईब फिजीकल कॉलेज आपको ग्वालियर में है भोपाल में इसकी छेत्रिय के अंद्रे मदबदेश महराष्टिये विदीसंस्थान आपका भोपाल में है फॉरेंसिक पोलिस महाविद्यालय आपको सागर में है मद्वेदेश का एक मद्ध औध्यान की महाविध्यालयक का मंद्व सोर में है सागर्व इस्विध्यालयक के अंतर कर सरवादिक महाविध्यालय के आती है ठीकर, याद रखिए आगे बात करते है मत्विदेश का पत्तिकारिता विस्विध्याल है माखनलाज चतुरवेदिस राष्टिय पत्तिकारिता की नाम से भोपाल में स्थापित है सबसे नभीनत मेडिकल कॉलेज आपका सागर है सबसे पुराना मेडिकल कॉलेज गजरा राजे मद्यपिदेश का राज़ा भोज मुक्त विश्विध्याला आपका इन दोर में है मद्यपिदेश का किरसी अभियांद की महाविध्याला आपका जेबलपूर में है मद्यपिदेश पाट उस्तक निगम की स्थापना 1968 में हुई थी तेश का पहला आतंकरोथी फिसीक्छन स्कूल आपका भोपाल में खूला जाएगा मद्धविदेश में निजी चित का पहला पतिकार्टा महा विध्याला आपका इंदवर में मद्ध्विदेश का पहला आजीवासी खेल विद्ध्याला है सिहोर में मद्ध्विदेश की रीवा में सैनिक स्कूल इस्थापित है क्या है मद्ध्विदेश की रीवा में सैनिक स्कूल है जवाहर लाल नहरू पुलिस अकेडमी सागर में राजीव गांधी पुरोधुगी की विस्विध्यालाय आपका भोपाल में है मादमिक सिक्षा मंडल का कारियालाय आपका भोपाल में है इसका संभागिय कारियालाय आपका इंदोर में पिदेश का देवी अहल लियावाई विस्विध्यालाय आपका इंदोर देश का पित्थम विश्विध्यालय है जिसमें इस्टरन मिसीगन विश्विध्यालय अमेरिका के साथ अध्यान अध्यापन वा अनुसन्दान संबंदी परस्वर सहमती पर हस्ताक्चर किये गए मद्यपिदेश सहसने नवीन किसी महविध्यालय किस्थापना वर्ष दोहजार साथ में गंजवासोदा विदीशा में किये वरतमार में मद्यपिदेश में किसी विश्विध्यालय हैं कि संक्या दो है मद्ध पिदेश के सागर में इस्ते डॉक्टर हरी सिंग और विस्विद्याले कुवर्ष 2008 में कैंद्री विस्विद्याले का दर्जा पिदान किया गया है ठीक है? आँगे हम लोग बात करें मद्ध पिदेश में भेल द्वारा संचालित जवाहलाल नहरू स्कूल को देश में पहली बार ISO 9001 तथा ISO 14001 प्रमाडपत्ल मिलने का गोरव हांसिल हुआ है ठीक है? जवाहलाल नहरू स्कूल को मद्ध पिदेश सरकार ने ग्वालियर में संगीद विस्विद्याले की इस्थापना 2008 में की थी ठीक है? विदीशा जले की सिरोंज में अंतराष्टी इस्तरवर नीजी विस्विद्याले पेराम कराये जाने की दिसा में प्रियास किये जारे है जिसमें इंजिनरिंग मेडीकल सिक्षा पिदान किये जाने की योजना है जुलाई 2008 में महरसी पाड़नी संस्कित विस्विद्याले आपका इंदौर में इस्थापित हुआ है कब 2008 में महरसी पाड़नी विस्विद्याले आपका कहा है उच्जन राजेंद मातुरपति का पीट की स्थापना देवी अहल्यावाई विस्विद्याले इंदौर में की गई है इंदौर देश का एकमात स्थान है जहां IIM 1996 में स्थापित हुआ है और IIT 2009 में ठीक है यहां दोनों संस्थाने IIM भी है IIT भी है राजा बोज मुक्त विस्विद्याले आपका पहुपाल को यूनेस्को ने मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया है फिदेश का पहला वाली का सारीरिक विसीक्षन कॉलेज आपका सिवपुरी में स्थापित किया गया आगे बात करते हैं मुक्त विस्विद्याले में 15 देशी और 13 विदेशी भासाओं के अद्धन की सुगदा है जो मद्विदेश में सरवादे के देश में एकमात भारतिये सूचना संस्थान इलावाद में हैं ऐसे ही संस्थान जवलपुरो कांची वरम में इस पिस्तावित हैं ठीक है देश म में एकमात भारतिये सूचना संस्थान आपका इलावाद में मद्विदेश सरकार द्वारा स्कूली पाठक्रम में गीता सार 20 अपरेल 2011 को सामिल किया गया यह सी हमें पहली पहले इंद्रा गांधी राष्टिये जंजाती विस्विद्याले की अनूपुर जिले की अमरकंठ में 2008 में इस्थापित किया गया था याद रखना है राजमें बर्स 2015 सूले में 14 15 में प्रात्मिक सालाओं की कुल नामंकन पुराने यह नहीं बढ़ना है इसे ही याद रखना है आपको एस या कि पहले इंद्रा गांधी राष्टिये जंजाती विस्विद्याले की अनूप शिवपुर जिली अमरकंटक में स्थापितना हुई थी 2008 में ठीक है बात करते हैं लोग राष्टी और चितर सिक्षावियान के इंद्रगत धार जिली में इंजिनरिंग महाविद्याले स्थापित किया जाना पर स्थावित है एंटीपीसी के सहयोग से शिवपुरी में रा खृत आरब किया गया है जिला सिंगरॉली में यंल नॉर्दन कोल्ड टीक है सहयोग से माइन इंजिनिरिंग महाविद्याले इस्तावित किया जाना पिस्तावित है कहां सिंग रॉली में लटेरी हरसूद एवं बरेली में नभीन पॉलिटेखनिक भागुनों का निर्मार्ण की पर नभीन जलों में आगर मालबा में पॉलिटिक महाविद्याले की स्थापनाथ 2017-18 में क स्रेजन पीट क्या मद्यपदेश में स्रेजन पीट आधी संकरचाइब संकरचार पीट आपकी ओंकारिसो फरुसराम पीट जाना पाओ महादेवी वर्मा पीट हिंदी विश्विद्याले भोपाल निर्मल निराला सेजन पीट वरकतुला विश्विद्याले भोपाल प्रे सेंग गौर बिस्विध्याले सागर सुमध्र कमारी चुहान से जनपीट रानी दुरगापती बिस्विध्याले जवलपूर में बाल साहित से जनपीट आपका भूपाल में ठीक है विस्विध्याले की बदेश में उच्छ शिक्छा की सुविधा उपलब्द कराने ही तो 15 प में इच्छा की स किदाओ अपलबद कराने ही थू 15 फ्रांति इविस्विद्ञा लें दो कंद्रिय। विस्विद्ञास सब्सक्राइब करें दूसरा इंद्रा गांधी राष्टि जन्जाति यह विष विभिध्यालाए याद रखिए इंडोरों को और सास्की एक चिस सा महाविद्यालें की बात करें तो साथ मेडिकल तीन वेटिनरी एक दंथ एक युंनानी एक हॉमोपेथिक साथ आयववेथिक महाविद्यालें पांच आसास कीये medical college मदविदेश में medical college की बात करूँ तो यह गजरा राजी चिक्तिसा महाविद्विद्यल है 1946 मैं गॉलियर राज मैं है याद रखना है आको गॉलियर मैं है मदविदेश मैं गॉलियर मैं है और याद रखना है ये राज्य का पहला चिकिस्सा महाविद्ध्याले है गजरा राज्य चिकिस्सा ठीर महत्मा गांदी मेमोरियल चिकिस्सा महाविद्ध्याले ये इंदौर में है आपका सास्की नेताजी सुभाष्चंद वॉस चिकिस्सा महाविद्ध्याले आपका ये जवलपुर में है स्य नाम साहें चिकिस्षा महाविद्यालय आपका रीवा में है गांधी चिकिस्षा महाविद्यालय भोपाल में है सास्की चिकिस्षा महाविद्यालय आपका सागर में 2008 में इसकी स्थापना हुई थी सास्की चिकिस्षा कॉलेज आपका रतलाम में विटनरी कॉलेज तीन राज म कि अरियोवेदिक साथ महाविध्याले साथ हैं ग्वालियर जवलपुर दीवा इंदौर वरहानपुर बोपाल उचेन में दो निजी महाविध्याले भी कारणत हैं दंत कॉलेज की बात करने तो एक मात सास्की दंत कॉलेज आपका इंदौर में फ्राइवेट डेंटल कि ग्यारे हैं राज में 19 Homopati College इन में से मात एक ही सास किये जी loser Prison इंदौर में आपका Cancer retrouver रिजा का की बात करें छिक्साल हेगी तो मद्rozकेदेश में इन केंशर गवालिया मांसी चिक्सा लाए मद्द बिदेश में दो हैं एक इंदोर वाड गंगा और दूसरा गवालिया यां रखिया मद्द बिदेश में दिल्ली रिष्थित एम्स के अनुरूप उच्छे स्तरिये चिक्सा सुपदा सेप्त राज माता विजया राजी सिंधिया खिलभार्तिये आयूविग्या संस्थान की स्तावना भोपाल में की गई सास की एंगिरिंग कॉलेज आठ हैं सरफ पितम जवलपूर में इंगिरिंग कॉलेज की स्थापना की गई थी सूचना फुरूद्धोगी की संस्थान मद्द पिदेश में राजी सूचना फुरूद्धोगी की संस्थान आपका ग्वालियर में कार्विद हैं जबकि भारत इसके पिथम कुलपती थी स्री मोहनलाल छीपा हिंदी विस्विध्याले विलुपती की कागार पर पहुंच चुकी ब्रज अवधी मैथली से 18 बोलियों को सनरिक्षित करने की युजना बना रहा है इंदरा गांधी राष्टिय मुक्त विस्विध्याले दिल्ली के राज में आठ केंद है इंदर बोल पाल पहला केंद ही 687 में जवलपूर जब़ालीय रीवा वैत्तूर सतना और सागर में इसके के के ली खुडॐं कि बात करें मद्दवदेश के अन् सिंख्षण संस्थानों के बारे हैं। शिक्षण संस्थानों के बारें तो याद रखें राज शिक्षण फिसीक्षण मंडल की स्थापना 1987 में फिसीक्षण संस्थान तथां फिसीक्षण के सरूप को अधिक सक्षम बनाने के लिए की गई थी राज इस्त्री सिक्षण परिशत की बात करें तो इस्त्री सिक्षण प्रिचात की स्थापना 1960 में कि गई इसका पुणरगठन पहले पुणरगठन पहले पुणरगठन पहले 1964 में फिर 1972 में होगो ठीज दो बाथ किरा गी में राजि स्रेयन सहिस्तान की आपका भोपाल में तुनरगठना में बिद्ध्यालाईन- gyantra में गुट्वक्ता सुधार के उत्दी सी की घी थी राज विग्ञान संस्थान आपका जवलपूर में यह संस्थान बिज्ञान विशेठ पढ़ाने वाले सारीरिक सिक्षण Climate सिक्षान स कियो ने पुरुस के लिए सिपुरी में तत्याटों पे राज पिसीक्षन महावित्याले संचाले थे राज में सास की इस्तरपल योग पिसीक्षन संस्कान सिवाजी नगर भोपाल में कारगत थे तो राजीव गांदी प्रात्मेक सिक्षा मिसन को 1994 में स्थाबित किया गया था यही एक पंजीकत स्वायत संच्था है इसके अध्यक्ष होते हैं मुकमंतरिटी फिर मद्विदेश राज ओपन स्कूल मद्विदेश में सबके लिए सिक्षा की लक्ष की पिरापती के लिए वर्स 1995 में मद्विदेश राज ओपन स्कूल की स्थापना की गया मद्विदेश पार्ट पुष्टन निगम की बात करें मद्विदेश पार्ट पुष्टन निगम की स्थापना सुसाइटी ज रजिस्टेशन एट 1969 की तह अंत्रगत 7 अगस्त 1968 को की गई थी स्थापना निगम का कार संचालन मद्विदेश पार्ट पुष्टन निगम निगम बिनिवाई 1974 में प्रावधानों की अनुसार होता है निगम का धेर मद्विदेश के सालेश इस्तर के विद्विद्विद्विद्यों को गुडबत्त पुण पाश्ट पुष्ट के लागत मूल पर उपलब्द कराना है मद्विदेश सिक्षा मंद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद् पुछा देनी के उद्धिय से राज शासन ने इस संस्थान की स्थाफना भोपाल में 1995 में की थी कब 1995 पर आपका राजीव गांदी फुरोद्योगी की विश्विध्यालाय भोपाल में इस विश्विध्याले की स्थाफना निस न्ठाउनवे में की गई मत्विदेश की विधानसावा द्वारप पारित राजीव गांदी फुरोद्योगी की विश्विध्यालाय दिनियम 1998 के इंतर रिपकी थी पर आपका सेंट्रल पोर्ड रिसर्च इंडस्टियल स्टॉप परफॉमेंस किप्स भोपाल में जर्मनी के तक्नीकी सहयुक से 1997 में कि इस्थापित किया गया तक्नीकी संस्थान के सिक्षकों एवं विध्यारतियों तथा रोजगार के एक्षक ये वहाओं के लिए उनकी आवस्कुसर्प्ता वा मांग विशिसकी अनुरूप किप्स में पिसी चन की विश्विदा उपलग दिकराई जाती है पर आपका संस्क कित सालाओं वोड से समद्धें ठीक फिर आपका राश्टी ये के राश्टीय के रिट करेड़ को राजमें एन सीच की गतिविदियों के संचाले नहीं तू संचाला नालाय का मुख्यालाय भूपाल में है इस राश्टीय के रिट को संचालालाय कि इंतर गवूपाल मुख्याल है इस्तापित है उप्चारिक सिक्षाय उजना उप्चारिक के तर सिक्षाय उजना ये 1975 में प्यारम की गए इसके तहत 36,000 सिक्षक के अंद संचाले थे नेशनल डाटा सेंटर भोपाल में ठीक कि मदधधी सिख्षा संबंदी कुछ माततपूर्य योजना है और है स्कूली शाट्रों के स्वास्थ फरिक्षन की यह योजना मुक्कता स्वास्थवाघ्ट की योजना है इसके दीरिक इस इसमें स्कूल सिक्षा विवाग की भी अहम भूमिका है और विद्यार्ती सुरक्षा वीमा योजना राज सासन्दवारा राज में सास की विद्यार्तियों के लिए विद्यार्ती सुरक्षा वीमा योजना सुईकित की गई फिर मद्विदेश सिक्षा गारंटी होजना यही होजना एक चनबरी 1997 से लाग हुए राज में यह से होजना के अंतरकत ऐसी समस्त बसाहवते हैं जहां एक किलोमेटर की पर्दी में प्रात्मिक सिक्षा की कोई अन्य सुभिदा नहीं है जहां साला जाने योग 40 भालक बालिका हैं सामान चेत में 25 भालक बालिका हैं आदिवासी चेत में उपलब्द हैं वहां समुदायर की मांग पर बसासंदवारा प्रात्मिक सिक्षा की सुभिदा उपलब्द कराने की गारंटी दी जाती है इसे योजना का क्रियान बर 90 दिन के अंदर किया जाता है पर अभीना योजना राज में उच्षा को बैस्विक महानकों के नुरूप बनाने की योजना है संखनाद योजना 26 जनबरी 1997 को आहदीवासियों को सिक्षित बनाने के उद्देश से प्यारम की गी थी फिर पढ़ना बढ़ना योजना बर्स 2003 में मद्विदेश सासन ने पढ़ना बढ़ना योजना शुरूँ की थी फिर स्कूल चले हम अभियान साला त्याज की दर को कम करने के लिए मद्विदेश सासन ने अभियान 2009 दस से लागू किया था ठीक है थ्रयापकी चातविती सिस्विती फिरुसान योजना इस्कूल सिक्चा विभाग द्वारां 2008 मौमें पिदेश के सास की विद्याला में अभियान अभियान अथ सामान नेधन बर्ग की चात चात्राओं के लिए चातिविती यों सिस्विती योजना प्यारम की जिसके अंदग निम्न चात्राओं की जाती है सुधामा फिरी मैट्रिक चात्राओं योजना स्वामी विवेकानन पोस्ट मैट्रिक प्रविन चात्राओं योजना सुधामा सिस्विती योजना डॉक्टर एपीजी के लिए चात्विति स्कूल सिक्ष्छा विभाग द्वारा सिक्षरसस दो हजार 1213 से बीटी बचाओ अभियान के इंतरगत एकलोती बीटी सिक्ष्छा विकास चात्विति योजना प्यारम की गई है मेधावी चात्विति योजना राज सासन स्कूल के सिक्ष्छा विभाग द्वारा दो हजार नौ दस में मेधावी चात्विति योजना प्यारम की गई सास की हायर सेकेंडरी स्कूल में अध्यान रत कच्छा बार्वी में 8530 यह से अधिक अंग प्राप्त करने वाले मेधावी विध्यारतियों को कंप्यूटर के रहे हैं तो 25,000 रुपे पिती चात्वित माल से प्रोसाहन रासी प्यदान की जाती है यह प्रोसाहन रासी वर्ष 2019 से प्यदान की जा रही है गाउं की बेटी योजना किरामीड चेत्रों में की छात्राओं में उच्छित सिक्छा के पिती प्रोजान बढ़ाने के लिए गाउं की बेटी योजना दोजार पांस से लागउं की जिसके इस योजना के अंतरकरत बित्ति वर्ष 2016 सोले सत्रह में बजट था इसका सोले सो पचासी लाग का गाउं की बेटी योजना के अंतरकरत 2016 सत्रह में 28,259 चात्रह लाबानवित हुई है ठीक है पितिवा किरन में 3,307 चात्रह लाबानवित हुई है वर्ष 2016 सत्रह में निसुल्क साइकल पिदाई उजना निसुल्क साइकल उजना अंतरकर कक्षा नौबी में सास्की विद्यालAU में फ्रवेस लैने वाली किरामी डिचित वर्ष प्रवर्भ के छت चात्रहों को जनके गाउं में सास्की ये हाई स्कूल नहीं है जो सहर के सास्की ये स्कूल में अध्यान के लिए आते हैं ऐसे पात चात्राओं को समग स्क्षा पोर्टल की माद्यम से वर्स 2016-17 में लगू उद्ध्योग निगम की माद्यम से साइकल क्रेक कर्फिदान की जा सकती है कक्षा नौवी में की लगवक चार दस्म लो 16,00,00 चात्राओं इसे उजना से लावन वित होंगे अब बात करते हैं केंद प्रवर्तिक की उजना है सेक्षड की उजना है उन्हें भी देख लेके इस कूल सिक्षा के लिए विभिन केंद प्रवर्तिक की उजना है बेवसाइक सिक्षा बेवाग ने 2625 विद्याल है में सिक्षा पाट करम सन्चालित किये राज में बरत्मान 251 प्रह्माद्यान बोजन भारत सरकार की सहयोक्सराज की सास किये वाध सास किये सालाओं में 2 औक्टूबर देख 295 में यजना लागू की गई थी सरव सिक्षा वियान प्यारम भी सिक्षा के लोग प्यापी करन के उद्दिश से भारत सासन द्वारों सरव सिक्षा वियान का एक्रों फर्स 2001 में प्यारम किया गया सरव सिक्षा वियान के लिए केंद और राजसरकार के बीच वित्तिय भागेदारी पचचतर अनपाती 25 है फिर आपकी अंगली वाली का सिक्षा ही तू भारत सासन का विशिष कार्प्रों राज में सेक्चडेक दिरिष्टी से फिचडे 280 विकास खंडों में एकायकरम चलाए जा रहा है इसके इंतर कक्षा 1-8 तक पढ़ने वाले वाली को निसुल गड़विज का वित्रिः किया जाए गा राष्टी प्रुसकार इसके लिए राज स्तर ही संति का गठन किया गया इसे बहाराज सरकार का पित्ति निदित होगा राज के लिए आठ प्राद में चार मात्रें विस्तर के सिक्चकों को राष्टी प्रोसकार से सम्मानित करने के लिए भारा सरकार को पिस्ताओ करे जा जाता है थरे आपके सुपर हंडर्ड यूजना, सुपर सोई यूजना सास्की ये स्कूलों में कक्च दस भी में तेन पितिवा साली पिद्ध्यालतियों को विफसाइक संस्थाओं IIT Medical College Chartered Accounted के पिसीक्षण यूटू भोपाल में सास्की ये उतकृष्ट उच्छितर मादमिक विद्ध्याले एवं इंदोर की सास्की ये मलहरार स्रम उच्छितर मादमिक विद्ध्याले में सुपर हंडर्ड यूजना संचाली थे वर्स 2015-16 में तीन करोर रुपे के फ्रावदान से 481 विद्ध्यालतियों को लावनवित किया गया है वर्स 2016-17 में 3.06 करोर रुपे के फ्रावदान से 509 विद्ध्यालतियों को लावनवित किया गया है पिर आपकी विकलांग बच्चों की समय के सिक्ष चाहिए हो जना यहीं हो जना एक अपल 2009 से लागू हो जना मानौव संसाधन मंतराला भारस सरकार सिप्राफ केंद्री यानि अनुदान से संचाले ते इसके इंतरगत कक्छा नौ सिबारे तक सामन बिध्याले में अध्यन करने वाले सभी विशेश आवसक्ता वाली बच्चों को 3,000 रुपे पिती के मान से सुविदा बत्ता प्यदान किया जाता है रासासन भी 600 रुपे पिती बच्चों के माने से टॉप अप पनी फितान करती है, बरस 2015 सुले में, उक्त दर्स के 12,062 वच्चे लावानवित हुए है, ठीक है, कुछ महत्पुंग और बिंदु है, उन्हें भी देख लिए थे, मद्विदेश प्रात्मिक सिक्षा को बड़ावा देने के लिए 1986 में, ऑपरेशन ब्लेक बोर्ड चलाए ग पिदेश में 1978 में, पड़ो कमाव यूजना को संचालित किया जा रहा है, बीस सकस्त 1994 से, सिक्षा के लोग व्याफी करण के उत्तिस से, राजीव गांदी सिक्षा में सनकारम किया गया था, वर्स 1999 में, पढ़ना वढ़ना आंधूलन की शुरुआत की गई थी, मद्विदे पिदेश में STSC की छात्राओं को उच्ष सिक्षा येतू फुरुसायत करने के लिए जनवरी 2006 में, उसे पिदेश में कन्या साक्षता फुरुसाहन यूजना को प्यारम किया गया, सन 2000 में, हैड श्टायट यूजना का प्यारम स्कूल में, कम्प्यूटर सिक्षा को वड़ा बाद बाद हैने के लिए किया गया था, वर्स 2005 में, बाली का सिक्षा के, फुरुसाहन येतू, कस्तूर वा, गांधी विद्ध्यालाय यूजना कारब की गई थी, अब कुछ मात हूं, किर्सी वहां विद्ध्यालाय है, एक किर्सी महा विद्ध्यालाय है, इस्थान है, किर्सी महा विद्ध्यालाय है, आपका जवलपुर में, किर्सी महा विद्ध्यालाय है, एक इंदोर में भी है, राज माता विजया राजे, सिंध्या किर्सी विद्ध्यालाय है, एक किर्सी महा विद्ध्यालाय है, आपका सिहूर में, किर्सी महा विद्ध्यालाय है, एक आ गुद्धियान की वहाँ विद्धियालय निए कि मन्दसार के लिए। स्थापना वर्सन की डॉक्टर हरी सीन्ह और विश्वध्या लैका इस इस आगर में आपका अठारे जुलाई उन इस सोच ओ स्थापना वी थी सबसे पुरान ऐह ठीक रानी दुर में इसकी स्थापना हुई देवी अहले आवाई विस्विध्याले आपका इंदोर में है 1964 में इसकी स्थापना हुई आधिश पिताब सींग विस्विध्याले आपका जवलपूर में 1964 में इसकी स्थापना हुई आधिश पिताब सींग रीवा में भी है मैं 1968 में इसकी स्थापना हुई जबलफृika याद रखना सब्सक्राइब soll bunk को फिल्ला इसकी इसकी स्थापना सबस्क्राइब माखणलाज चेतोरविदी रखती पत्थिकार्थ विसविप्पर न है विधीयार है वहपाल obten से 1931 में इसकी स्थाप न हुई महत्मागांदी चित्कूट ग्रामट न ही विध्पर सतना में 1991 में इसकी स्थाप युकित इंद्र गांदी राष्टी है जन्जाती है विस्बिध्यालै केंद रिविस्बिध्यालै कि अमर कुंटक अनुपुर में है राजा मान संगीत युद्से across विश्च विद्यालै आपका ग्वालियम है दूहजाराट में इसकी स्थापना हुई थी महरसी पाड़नी संस्कित बिश्विद्याल है आपका उज्जन में है 2008 में इसकी स्थापना हुई राज माता विजया राजे सिंधिया किरसी बिश्विद्याल है वालियर में है आपका 2008 में इसकी स्थापना हुई राश्टी ए विधी संस्थान विश्विद्याले दोजार नाजी देश भुप पसू चिकसा विश्विद्याले जवलपूर में 2010 2010 में इसकी स्थापना हुई अटल विहारी बाच्वई हिंदी विश्विद्याल है इप भुपाल में 2011 में इसकी स्थापना हुई बौध विश्विद्याल है इस सांची में 21 सेप्टमबर 2012 को इसकी स्थापना हुई महराजा शत्य साल बुंदिल कंड सब्द्क्र की सथा चातरपुर में में 2015 नौक्र इसकी स्थापना हुई अखेल भारती आईवें आईवीग्यान सांथान करेंगे हम लोग बात करेंगे मद्विदेश के परिपेक्ष में लेखेंगे राजनेती इबंपिसासनिक परिदेश को हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, मद्ध विदेश, सामान ग्यान के बारे में, तो अभी तक हम लोग 18 चेप्टर खतम कर चुके हैं, इससे संबंदी, 18 चेप्टर था आपका सिक्षा के आयाम, ठीक है, याद रखिए, मद्ध विदेश, सामान ग्यान से जो आपकी पिले लिस्ट सूची है, उसी मैं डाल देता हूँ, ठीक है, इसमें बात करते हैं, राजनित्तिक एवं पिसासनिक परिदस के बारे में, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, बिधायका, बिधायका के बारे, मद्ध विदेश में एक सदनात्मक बिध का है, मद्ध विधान सवा भवन का नया नाम इंद्रा गांदरी विधान सवा भवन है, मद्ध विधान सवा भवन का नया नाम क्या है, इंद्रा गांदी विधान सवा भवन, जिसके वास्तुकार है, चाल्स कोरिया, कौन है, चाल्स कोरिया, इसके पूर बिधान सवा आप की में लगते थे धिक हैं मतब देष विधानसभा का गठन एक नवंबर ذ Sunda comes सथी हो था है याद रुखना है मतब देष विधानसभा का गठन एक नवंबर 1956 को ख़ग्ण नय मतब देष की इस विधानसभा के पहला सत्त 17 है दिसंबर 1956 से 17 जनपरी 1997 की आउदी में संपन हुआ था आगे बात करते हैं साधारणता मुखमंत्री ही सदन का निता होता है लेकिन चत्थोर्थ विधान सबा में स्री गोवेंद नारायन सिंग के कारकाल में स्रीमती विजिया राजी सिंधिया सदन की निता रही याद रखना है साधारणता तु मुखमंत्री ही सदन का निता होता है लेकिन चत्थोर्थ विधान सबा में स्री गोवेंद सिंग नारायन सिंग के कारकाल में स्रीमती आपकी विजिया राजे सिंधिया सदन की निता रही थी आभी भाजित मद्विदेश में पिधान सवा सदस्वों की संक्या 320 प्लस एक थी आभी भाजित जब तक आपका 36 गड़ जुड़ा हुआ था लेकिन जब 36 गड़ के गठन के बाद 230 प्लस एक रह गई जिनमें से एक सदस राजपाल दौरह नामित होता है और 230 आपके निर्वाचित होते हैं जनताद्वारा प्यत्यक्ष रूप से लोकसवा की बात करें तो लोकसवा में 29 सीट हैं राजसवा में आपकी 11 सीट हैं ठीक है याद रखना है मत्विदेश में लोकसवा की कुल 29 सीट हैं मतलब 29 सीट हैं जिन में से 6 इस्थान अनुसूचित जन जाती और 4 इस्थान अनुसूचित जन जाती के लिए हैं याद रखना है आपको क्या कि 200 अभी बरकमान में 2020 तक बता रहा हूं आंगे बदल जाये क्या हो जाये कुछ नहीं कर सकते लेकिन 220 तक 230 सीटे हैं बिदान सभा में पिलस एक वो राजवालन मनुनीत करता है लेकिन 230 हैं वो मनुनीत डारेट जनता चनती है और लोकसभा की सीटे हैं कितनी हैं एमपी में 29 राजसभा की 11 मत्विदेश में लोकसभा के कुल 29 इस्थानों में से 6 इस्थान 6 सीटे जाती के लिए आरक्षत हैं, जो पिदेश में सरवा देखे हैं, मदपिदेश के जहाबुआ बढवानी, डिंडोरी, अनुपुर्जले के सभी विदान सभाचित अनुसूचित जन्जाती के लिए आरक्षत हैं, याद रखना है, मदपिदेश के जहाबुआ बढवानी, डिंडोरी, तथा अनुपुर्जले के सभी विदान सभाचित अनुसूचित जन्जाती के लिए आरक्षत किये गए हैं, याद रखना है, विदान सभा के पहले आपके अध्यक्ष थे कुन्जी लाल्दोवे, विदान सभा के पहले अ अब बात कर लेते हैं, विदान सभा अध्यक्षों के बारे में, ठीक है, कई बार पूच लेता है, अभी 2019 वाले MPPSC में पूच लिया था, ठीक, तो पहले थे आपके कुन्जी लाल्दोवे, कौन कुन्जी लाल्दोवे, ये 1956 से 1967 तक रहे, स्री कासी परसाथ पांडे, आप रहे,raction अभी थे, पांडे, अभी 1992 तक रहे, स्री तेज लाल्दोवे, ये atmosphere अगडिया है, तैज लाल्दोवे, 72 से 22 तक रहे, मतलह यागदस सर्मा यह आपकी 80-83 श्री रामकिसोर सुकला यह 84-85 तक रहे श्री राजन पिसासुल सुकल यह आपकी 85-90 तर प्रोफेसर बिजमोहनमिस यह आपके 90-93 श्री नवास्तिवारी यह 1993-2003 तक रहे श्री इसरदास रोहानी यह 2003-2013 तर और श्री मतीज स्री सीता सरन सरमा 2014-2018 तक रहे ठीक है और याद रखना 2018 में आपके कौन बने विधान सभा के अद्ध्यक्च बने आपके नर्वदा प्रिशापति याद रखे 2018 में जो चुनाव हुए थे कॉंग्रेसी सरकार बनी उसके पंद्रवी विधान सभाती वो उसके अद्ध्यक्च है श्री नर्वदा प्रिशापति और उपाद्ध्यक्च है हीना कावरे हीना कावरे ठीक है याद रखना है आपको आगे बात करते हैं लोग मध्यदेश के कारीपालिका मंत्री प्रिशाथ 1958 मध्यदिश की पहली मंत्री प्रिश प्रिशाथ बनी प्यदेश के के पहले मुखमंत्री कौन थी पंडिस रभी संकल सोकुल स्यामा स्यामा चरण सोकुल वा सिवराज सिंग चोहन सरवाधी तीन तीन बार राज की मुखमंत्री रहे सबसे कम समय तक आपके राजा नरेश चंद सींग मात 13 दिनों तक मुखमंत्री रहे याद रखना है मद्विदेश की बारह भी विधानसवा का गठन 2003 में हुआ इसकी मुखमंत्री थी सुछरी उमा भारती जी याद रखना जो मत्विदेश की पहली महिला मुखमंत्री बनने का गौरक प्राप्तुगा उमा भारती जी को ठीक है मत्विदेश अभी तक तीन औसर पर बात कते हैं मुकमंत्री और उने के कारिकाल मुकमंत्री और उने के कारिकार कि एठिए मैं तो सलाह की काफी यूज मत करिए फर जिसे करना है उमकर सकता क्योंकि अगर onday exam दे तो रट के निकाल सकते हो आप टेल्ट बना के लेकिन अगर आप फियस्ती के लिए बैट रहे हो कोई अच्छी वड़ी तैयारी के लिए तो उसमें आपको याद रहना चाहिए और फिरहाल अपने भी आगर अगर एंपी के निवासी हो तो आपको इतना तो जानकारी होना भी चाहिए नाम है आप कारकाल है मुकमंत्रियों के रभी संकर सो यह रहे एक नवंबर 1956 से 31 देसंबर 1956 फिर भगवंत राव मंडलोई यह आपके संता एक जन्वरी 1957 से 30 जन्वरी 1957 फिरें केलास नात काथ जू यह आपके 31 जन्वरी 1957 से 14 मार्च 1957 फिरें भगवंत राव मंडलोई यह आपकी 62 से 63 में रहे द्वार का पिरसाद में आपकी 63 से 66 तक गोवेंद नारायन सींग यह आपकी सरसर से 69 राजा नरेश चंद यह आपकी याद रखिए 13 मार्च उन्निस सो न्थर से 25 मार्च उन्निस सो न्थर सबसे छोटा कारिकाल इन्हें करा है स्यामाचरण सोक 59 से 72 पेकास्त चंद से 62 से 29 जन्वरी उन्निस सो बहतर से 22 मार्च उन्निस सो बहतर तक तर 23 मार्च उन्निस सो बहतर से 22 दिसंबर 1975 तक है स्यामाचरण सोक 75 से 77 तक फिर आपका राष्टपती सासन लगा क्या लगा राष्टपती सासन लगा इस राष्टपती सासन लगा उन्निस एक तीस अप्रेल उन्निस सो सथात्तर से 25 जून उन्निस सो सतत्तर तक उसके बाद फिर के लाष्टपती सासन लगा यह लगा अठारे फरवरी उन्निस सासन से आठ जून उन्निस सो असी तक फिर उसके बाद अरजुन सीख रहे यह 80 से पहले 85 में रहे फिर 85 से दो वार टाइम के लिए हुए थे जियारे मार्च मैकलश उन्निस सो पचछी से बारे एक मार्च उन्निस सो पचासी तक ठीक है एक दन के मौतिलाला भोरा आपके 85 से 88 टक रहे अрजुन सें 98 से 89 है याद रखिए फिर आते हैं आ मौतिलाल गोरा जी, क्या आते हैं? मौतिलाल गोरा, तो यह आपके 89 में रहते हैं, फिर स्यामा चरन सुकुल, यह 89 नवब्य में सुन्दालाल पटवार, 90-52, फिर राष्पती सासन लगता है आपका 16 दिसंबर 1992-6 दिसंबर 1993 तक, फिर आपके आते हैं दिगवजैसिंग, यह 2003 तक फिर आपकी उमा भारती जी आती है मद्वेदेश की पहली महला मुकमंत्री 2003 से 2004 तक रहती है फिर आते हैं आपके बागुलाल गौर और 2004 से 2005 तक फिर आते हैं सिवरा सिंग चोहान 2005 में और यह रहते हैं 2018 तक कब? 2018 तक 2018 में जो नया चुना हुआ है 2020 में 2020 में कौन मुकमंत्री हैं? कमल नात मुकमंत्री हैं याद रखना कौन है? कमल नात कॉंग्रेस से मुकमंत्री हैं सरकार का गठन कब हुआ? पंदरवी विधान सबागा? 17 दिसंबर 2018 ठीक है याद रखिए आप ठीक? अब बात करते हैं आगे हम लोग राजपाल के बारे में मत्री पिदेश के राजपाल राजपाल राजी कारेपालिका का सम्मीधानी पिरमुक होता है स्री पठावी सीता रमया पिदेश के पहले राजपाल थे राजपाल स्री राम प्रकास गुप्त का पद पर रहती हुई मित्ती हुई थी तो याद रुखना है स्री पठावी सीता रमिया पिदेश के पहले राजपल थे और राजपाल स्री राम प्रकास गुप्त का उनके कारकाल के दौरान ही उनकी मित्ती हो गई थी मद्विदेश की पहली महला राजपाल बनने का सर्य सरला गेवाल जी को जाता है ये 31 मार्च 1989 से 5 फरवरी 1990 तक मद्विदेश की राजपाल बनने अब राजपाल और उनके कार्याल काल देख लेते हैं ठीक है? तो याद रखिए क्या याद रखना है आपको? ये हैं नाम और उनका कार्याल है ठीक है? नाम और कार्याल भी पट्टावी सीता रमिया ये आपके 56 से 57 में रहते हैं हरी बिनाएक पार्टस कर ये 57 से 65 तक रहते हैं केसी रेटी 65 से 66 तक न्याय मूर्ती पीवी दीख्चित कार्यकारी थे 96 में हैं 66 में उननी सच्चाज केसी रेटी? आपके 66 से 71 तक सत नारायन सिंगा 71 से 77 तक स्री एन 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 वांचू 77 से 78 तक स्री हम कुनाचा 78 से 80 भगबद दयाल सर्मा 80 से 81 फिर आते हैं कार्यकारी 99 जेपी सिंग 81 में भगबद दयाल सर्मा 81 से 83 99 जेपी जीपी सिंग ये 1983 से में रहे कार्यकारी थे ठीक है? फिर भगबद दयाल सर्मा ये आपके 83 से 84 के 84 से 87 फिर आते हैं कार्यकारी 99 जेपी सिंग जाए 99 जेपी सिंग जाए 87 में आए के अम चांडी 87 से 89 स्रलागेवाल पहली महला थे हैं ये 89 से 90 कुमर महमूद अली ये हैं आपके 90 से 93 मुहम्मद सफी कुरेशी ये आपके हैं 93 में 93 से 98 तक फिर आपके आते हैं भाई महावीर आपके 98 से 2003 तक सब्सक्राइब राम पिकास गुफ्त ये 2003 से 2004 केम सिट 2004 में स्री बलराम जाकर 2004 से 9 स्री राम जाकर 2009 से 2011 स्री राम नरे स्यादो 11 से 16 तक ओपी कोल्टी 2016 से 18 तक और आनंदी में पटल साव रही ये 18 से 19 तक आपके 19 में आए लाल जी टंडन तो अभी 20 में कौन है लाल जी टंडन कौन है राजपाल मतपरिश के अभी करेंट में लाल जी टंडन ठीक है याद रखना है ठीक है आँगे बात करते हैं हम लोग पिसासनिक तंद के बारे में देखते हैं मतपरिश का पिसासनिक तंद राजपाल जी सचिवाल है क्या राजपाल जी सचिवाल है मतपरिश का पिसासन का केंदी बिंदू सचिवाल है पल्लब बवन भोपाल में इस्तित है याद रखना बल्लब बफट कहा है आपका बहुपाल में ठीक है बस्तुता यह मंत्रियों और सच्वों दोनों का कार्याले भी है फिर संचाना लए बहुपाल में सतकुड़ा उबिंध्यान चलना मक्दोहवन सच्वाले की इमारत के पास है जो बस्तुता संचालकों के लिए कारगत हैं छेती है संगटन राज में दस संभाग और बावन जिले हो गए क्योंकि पहले इंक्यावन थे फिर आपका निवाड़ी भी जिला बन गया तो बावन जिले हो गए जिस जिले में अनुभाग तैसीलों तैसीले सामानता पिसासन से संबंदित निया में किये कार त विकास कार तक विभेन जिमेदारियad collector की होती है ठीक है अब बात करते हैं राज के पिसीकचन संस्थान तो नरोंहा पिसासने का कादमी आपकी भौपाल मैं, पूछ लेता है कई बावार नरोंहा पिसासने का कादमी भौपाल मैं गरामीर बिकास संस्थान आपका ग्रामीड पंच्याज की सिस्थान आपका अमर्गंटक में ठीक है याद रखना है अब बात करते हैं प्रमुक प्रिसासनिक भवनों की नाम मुक मंत्री का निवास इस्थान है स्यामला हिल्स भोपाल राज निर्वाचन आयो निर्वाचन भवन अरे राहिल्स भोपाल राज माना अधिकार आयो ए परियावास भवन अरे राहिल्स भोपाल राज सचिवाले बल्ल भवन भोपाल राज संचानलाय सत्थबोडा भवन भोपाल राजी उजनायव, बिंध्यांचल भवन, बोपाल, नई दिल्ली स्थित मद्धिदेश भवन, मद्ध्यांचल भवन, राजपाल निवास, राज़ भवन, राज़ी का पुराना बिधानसवा भवन, मेंटो हॉल, राज़ी का नवीन बिधानसवा भवन है, इंद्रा गांधी भावन ठीक है याद रखना है अब बात करते हैं हम लोग राज जी के राज जी के बित्तायव के बारी में 73-74 समीधान संसुधन के बाद अनुछे 343 ज्या के अंतरगत पितेक माच परस्त बाद इस्थानिय संस्थाओं की बित्तिये इस्तिती का पुनेर निरीक्षान करने के लिए पितेक राज में एक बित्तायव का गठन किया जाता है मदपिदेश में राज ने 4 जून 1994 को पहला राज बित्तायव गठित किया था याद रखना है मुखमंत्री की पदेन अध्यक्षता वाली सदेन जिसके मुखमंत्री अध्यक्ष होते हैं तो इसमें आपका है मद्विदेश जैब पुरधुगी की परिशल मद्विदेश एजेंसी फोर प्रिमोशन और इनफोरमेशन टेकनोलोजी राज यहुजिना मंदल मद्विदेश संस्किती परिशल महेशी पंतर इनजली संस्कित संस्थान भोपाल इन सभी के अध्यक्ष आपके मुखमंत्री होते हैं ठीक है आगे बात करते हैं हम लोग क्या लोग सेवा लोग सेवा गारंटी अधिनियम 2010 क्या लोग सेवा गारंटी अधिनियम 2010 सेवा पिदाय पिडाली को जन केंदेट पारिदेश थी वो भिष्टाचार मुक्त इवं आम आदमी के लिए सुलब बनाने के लिए राज सरकार द्वारा मद्विदेश लोग सेवा अधिनियम 2010 लागू किया गया था 2010 में वर्तमान में इस अधिनियम के अंतरगर 24-28 विभागों की 207 सिवाए केंदित हैं 7 अगस्त 2011 से आवेदनों के ओनलाइन पंजीकन पंजीयर की बेवस्ता की गई है पबलिक प्राइवेट पार्टनर्शिप की अंतरगर पितेश बेक कास करने मुख्यालाइवेट सहरी छित्रों में 336 लोग से वाखेंद इस्थापित की जा रहे हैं ठीक है याद रखना है आपको फिर है आगे पंजीयर राज क्या देखना है पंजीयर राज ग्राम पंजीयर के बादे में बात करते हैं 1000 से उपर जनसंख्या वाले गाउं में एक ग्राम पंजीयर का गठन किया जाएगा जहां की जनसंख्या एक हजार से उपर है वहाँ एक ग्राम पंजीयर होगी सदस्थों की संख्या इसमें होगी 10 से 20 बरतमार में 23,006 ग्राम बंचयात हैं मुखिया इसका सरपंच होता है पंचयात सचिव पंचयात द्वारा निव्ट सास की ये करमचारी होता है सरपंच और सरपंच को आविस्वास पिताओ द्वारा हटाया जा सकता है मद्विदेश का पहला राज जहां इस्थानिये निकायों में राइट टू रीकॉल का प्रावधन किया गया है इसका पितम प्योग सहेडोल जिले की अनूपुल तहसील की पलिक का पटेल को हटाने में किया गया था ठीक है याद रुकी फिर है आपका जणपत पंचयाद क्या है जणपत पंचयाद यह मद्द श्थर है जिसका गटन बिकास खंड़ पर होता है 5000 से उपर आभादी वाली छित में गटन होता है। इसमें सदस संक्या रहती है 10 से 25 पिदेश में बर्तमाल में 313 जणपत पंचयाद है देख सहयोजी सदस होता है इसका जनपत पंचयाद का मुख पिसास की अधिकारी होता है CEO जो राज लोग से वायू द्वारा चैनित होता है ठीड फिराती है आपकी जिलापंचयाद कौन सी जिलापंचयाद जिलापंचयाद की बात करें तो पचास अजार की जनसंख्या से उपर आवदी बाले छेत में गठन किया जाता है इसकी सदस संख्या है पचीस सोरी दस से पहतीस तक जनें पित्यक्ष रूप से चुना जाता है सांसक बिधायक सांसत बिधायक सदस होते हैं इसके जनपद सदस होता है इसका पिदेश में बरतमान में बावन हो गए इंजिलापंचया ठीक है अब अद्यक्ष उपाद्यक्ष की पद्यक्ष निर्वाचन द्वारा भरे जाते हैं कारिकारी अधिकारी एक आईस होता है इसका कार जो राजसरकात द्वारा निव्त किया जाता है आग के बात करते हैं हम लोग कि नगरीय पिसासन के बारे हैं क्या है नगर पिसासन के बारे है कि मद्धपिदेश में पिथम नगरपालिका का गठन 1864 में जवलपुर में किया गया था मद्दपिदेश में पित्थम नगर पालिगा गठन 1864 में किया गया कौन सी सी वो जवलपुर चोहतरवा समीदान संसोधन के प्राधान को लागू करने वाला देश का पित्थम राज्य है आपका मद्दपिदेश फिर बात करते हैं जनसंख्या एक लाग जदेग हो वहां नगरनिगम गठित की जाती वरतमार में 18 नगरनिगम हो गय कितने 18 नगरनिगम हो यद रखना है कितने 18 नगरनिगम बता दें आपको फहले लेकिन सत्रवा आपका भिंड और अठारवा आपका दतिया हो गया ठीक है याद रखना है कि नगर पाल का है आपकी सो है याद रखना है कि कितनी होगी अठारे सोले की जगे अठारे कर लीजिए अब ठीक है नगर नेगम परिशत की सदस्पित्यक्ष निर्वाचन द्वारा निर्वाचित होती है जिनकी संख्या 40 से 70 होती है 1997 में संसुधन कर महापौर का चुना पित्यक्ष वाकारकाल पांच वरस कर दिया गया है ठीक है नगर नेगम का अध्यक्ष महापौर होता है जो पित्यम नागरिक होता है पहले आपित्यक्ष रूप से चुना जाता था वाकारकाल धाई वरस का होता था दो दसम्लाव पांच वरस का लेकिन अब डारिक्ष चुना जाता है मत्वितिस में ओग महापौर का पद समाप्तकर इस्पीकर पद बनाए गया है मुख विपिसासन का अधिकारी निगम आयुक्त होता है जिसे राजसरका द्वारा निप्त किया जाता है इसका बेतन नगर निगम कोस्ते दिया जाता है इसका कारकाल पांच वरस का होता है मेर निगम कि मुख समिती है इस समिती का महान समती का महापोर्पदेन अध्यक्ष होता है कौल 11 सदस अध्यक्ष सहrir होते है इसकी सहायता के लिए 10 विभागये इसकी सहायता के लिए 10 आपकी विभागिया समतियां भी होते हैं जिसके अध्यक्ष मेर एंड काउंसल के सदस होते हैं इनकी कुल सदसांख्या साथ होती है अब बात करते हैं नगर निगम नगरपालिका, क्या? नगरपालिका नगरपालका आपकी 20,000 से अधिक, एक लाग से कम जन संक्या वाले, छेत्रों में गटित की जाती है नगरपालका, ठीक है, यादर किये, वर्तमान में नगरपालका की संक्या अंठाउन बे बची, कितनी, अंठाउन बे, 98, क्योंकि आपका जो बिंड और दतिया था, वो नग गरनेगम बना दियेगा, इसलिए, 98, बची, बाड संक्या होती है, पंगरए से 40 होती है, मनोनी सदस 4 होते हैं, मोख कारिपाली का अधिकारी CMO होता है, जो राज सेवा का अधिकारी होता है, जिसकी निक्ती राज सरकार करती है, समिती के में अद्द्यक्ष सहत 8 सदस होती ह अध्यक्ष पित्यक्ष रूप से 5 बर्स के लिए निक्ष होता है वो पित्यक्ष आपित्यक्ष रूप से चुना जाता है यहां भी सदस्वों को जनता द्वारा बापस बोलाने का दिकार है नगर फालिका की सम्ति को President in Council कहा जाता है साथ अन सम्तियां होती है जिसके अध्यक्ष होते है President in Council सम्ति के सदस इनके सदस होते हैं 5 ठीक है फिर बात करते हैं नगर पंच्याथ क्या नगर पंच्याथ अब बचाए आपका नगर पंच्याथ नगर पंच्याथ संक्मर सी छेत्रों में गटित की जाती है यह 5000 से अध्यक और 20,000 से कम जन संक्या वहाँ इसका गटन किया जाता है नगर पंच्याथ का ठीक है वर्तमान में नगर पंच्याथों की संक्याथ है आपकी 264 कितनी 264 दो बिसे सग सदस राजपाल दौारा मनुनीत के जाते हैं इसका अध्यक्ष पित्यक्ष रूप से पाजवर्स के लिए चुना जाता है इसकी पाँच उप सम्तियां होते है जिसके अध्यक्ष पैसीडेंट इंड काउंसल की सदस होते है इनमें पित्यक्ष के लिए तीन-तीन सदस होते है इसका मुक्र कारव पाला निकादी CMO होता है जो तिती है सेडी अधिकारी होता है इसकी न्युक्ति लासर करती है सम्ती में अध्यक्ट चिसाय 6 सदस होते हैं याद रखिए अभी 20 में जनवरी में खबर चल रही थी अब इनके इंडारेक्ट चुनाओंगी अब देखिए अभी पूरे नहीं चुनाओ फरवरी तक उसके बाद अगर डारेक्ट चुनाओ होते हैं इंडारेक्ट तो याद रखिए इन्हें बदल देना अपडेट हो जान अब बात करते हैं नयाइक पिसासन के बारे में नयाइक पिसासन मद्पिदेश का नयाइक पिसासन एक नवंबर 1956 को मद्पिदेश सासन की स्थापना फिसाद कि राज़िपुनर गठन अदिनियम 1956 की दारा 49 की उपडारा एक के तहद मद्पिदेश में उचने आले को नांगपुर से जवलपुर पिती स्थापित किया गया पहले नांगपुर में था लेकिन इसे अब जवलपुर में लिया आए तो मद्पिदेश का उचने आले कहा ह जवलपुर इसकी दो खंट पीठ है आंगे बताएंगे ओं ठील याद रखी इंदोर और क्वालिय इस तरह मद्पिदेश के गठन के साथ एक नवमर 1956 को जवलपुर में मद्पिदेश उचने आले की स्थापना हुई मद्पिदेश राज के गठन के पश्चाद इस्थाप पर सभी अधिनस्त न्यायलयों और अधी करणों पर अधी चन करने की सकती उच न्यायलय की होती है राज में जिला नियाले, सिविल नियाले की अतरिक्त, दंड नियाले, कि रूम में सैसन नियाले, नियाएक मजिश्टिट, पिथम सेड़ी की नियाले, दुतिये सेड़ी की नियाले, कारपालक मजिश्टिट की नियाले, कारवेते इसके अत्रिक ग्रामीट छित्रों में उद्भूत होने वाले साधारें स्वरूप के राजस, सिविल तथा दंडिक मामलों की आपसी सुलाय और समझोतिक से निराकरन किये जाने के उत्ते से ग्राम न्यालाय का गठन किया गया मद्विदेश में 26 जन्वरी 2000, एक से 223 जन्वदों में 1580 ग्राम न्यालाय को इस्थापना की लक्ष के साथ नीमत जिले के गाम जातला में पहला ग्राम न्यालाय इस्थापित किया गया मद्विदेश में लंबित पड़े मामलों कि सीवग निप्टारी के लिए फास्ट ट्रक कोड की स्थापना की गई इसकी सुरात 1 अप्राइल 2001 में की गई विदेश में इसकी संख्या 85 के करीव है आंगे बात करते हम लोग क्या कि मद्विदेश उच न्यालाय जबलपूर तथा खंड़ पीट इंदौर और ग्वालियर के अंतरगत आने वाले छित तो सबसे पहले बात करते हैं उच मुख पीट जबलपूर के वाले इसके अंतरगत आता है नुपूर बालागाड बैतूल भोपाल बुरहनपूर छतरपूर छिदवाड़ा दमोर डिंडोरी खंड़वा हरदा होसंगवाद जबलपूर कटनी मंडला नरसिंगपूर पन्ना रायसैन रीवा सागर सतना सियुनी सहडो सीधी सिहोर टीकमगर और उमरिया और निवाडी पिलस निवाडी ठीक ह खंड़ पीट इंदोर के अंतरगत आता है बढ़वानी देवास धार इंदोर जाबूवा मंदसों नीमच रतलाम राजगर साजापूर उज्जैन खंग खरवाउन और ग्वालियर पीट के अंतरगत आता है असोकनगर बिंडदतिया गुना ग्वालियर मुरेना सिवपुर सिवपुरी द्विदी साम 2015 में उच नियाले की नई सरकिट खंड़ पीट भोपाल में इस्तावित किया जाना पिस्तावित था पिदेश में आठ विसेश नियाले शुरू की गए विष्टाचारियों को जल्द सजा देने और उनकी संपत्ती राज साथ करने के लिए पिद अद्वेदेश के नहराज के सर्वोच नाले को तीन मुक्नयादीश दियें इसमें मुक्नयोद आर्जी लहोती और स्रीमति हिदायति अल्दन नियामति श्री जैयस वर्माण। सुलिक्न के सामलें बात करते हैं पुलिस पिसास पुलिस महानिजदेशक 1982 में सिजित किया गया है यहां राज का सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी होता है पहले पुलिस महाने दे सकते स्रीब बीपी दुबे पुलिस अधिक चक की बात करें एसपी की तो पितेक जिले का प्रमोक पुलिस अधिकारी पुलिस अधिक चक होता है SP, नगरसेना, राज में नगरसेना पैरा पुलिस फोर्सेच के रूम में कारगत है, इसकी सेवा है टेफिक सारवजने संपत्ती, उच्छा दिकारियों की सुरक्षा में ली जाती है, हॉमगार्ड, राज में हॉमगार्ड का विवस्ति संगठन है, और इसके अपने महाने दे इसमें सामिल हैं इंदोर, खंडवा, खरगोन, बढ़वानी धार, जाबगवा, अली राजपूर, बुर्हान पुन, उच्जेन रेंज में है, उच्जेन दिवास, लत्लाम, साजापूर, नीमच, मंदसों और आगर, होसंगाबाद रेंज में है, होसंगाबाद हर्दा, र ननिवाडी, रीवा में है, रीवा, सीधी, कटनी, सतना, सिंगरोली, वाला गाट में, वाला गाट, मंदला, डिंडोरी, चंबल रेंज में है, मुरेना, सेवपूर, बेंड, दतिया, सहडोल में, सहडोल, उमरिया, एवं अनुपूर हैं, ठीक है, अब बात करते हैं, रेल पूलिस की पिथक सरजना है, इसका भी एक महार निरीच सक होता है, इसके, इसके अधिन तीन सेच्षन है, सेच्षन है, इंदौर, भौपाल, जवलपूर, भौपाल सेच्षन के अंतर का सरवाधिक आर्ट थाने, मद्पेदेश में, पूलिस रेंजी, की संख्या गया रहे पूलिस रेंजी की संख्या कितनी है, पूलिस कंट्रोल रूम, आपके त्रीपन है, पूलिस थानों की संख्या अभी 2020 तक, जन्वरी तक, ठीक है, 2019 दिसंबर लग तक थे आपके पूलिस थाने, 1099, पूलिस चौकियों की संख्या थी, आपके 562 है पुलिस उप संभाग हैं 1889 पुलिस थाने हैं आपके पुलिस थाने हैं आपके हो गए 52 ठीक है पुलिस थाने पुलिस जिलों की संख्या 52 ठीक है बद्विदेश के कुल छेदफल में 3002 किलोमीटर में पुलिस की उपस्तिती का अनपाद 27 साथ की रेल पुलिस के पहले संभागी है मुख्याले की इस्थापना इंदोर में की गई थी जून 2012 में पुलिस मुख्याले पर मुख्याले इस तरप महला अपराज साखा का गठन पितेक जिले में राजपत्तित अधिकारी फिवार से किया गया पुलिस पिसासन द्वारा एक जनवरी 2013 से राजपत्तरिय महला कॉल सेंटर 1090 प्यारम किया गया क्या है 1090 प्यारम किया गया ठीक है याद रखना है आपको आंगे बात करते हैं पिदेश में 9 महला थाने हैं मद पिदेश में इंदोर डी आईजी ओफिस देश का पहला ISO 9001 अनपाते 2000 प्रमाडपत प्राप्त करने वाले DIG ओफिस हो गया है ठीक है याद ग्यारवी पंचवर्षी योजना के तहत मद पिदेश में बोपाल में वोग पुलिस अधीक चक की टेनिंग के लिए राष्टी इस्तर का पिषिक्षन संस्थाम खोलने की मंजूरी कैंसर कार ने पिदान की पिदेश में बोपाल जवलपूर वजयन दतिया पन्ना मुरेना हर्जिन पुलिस थानओ पुलिस कल्यार थानों की स्थापना की गई ठीक याद रखना है आपको अहांगे बात करते हैं लूँ मद्विदेश में विशेष ससक्त बल एक्ट 1968 में लागू हुआ था ठीक पिदेख पिदेख पुलिस रेंज का मुख्या दिखारी उपमानी दी सक हो था जिसे डी आईजी कहा जाता है पिदेश में महिलाओं पर होने वाले अत्याचा रोक नहीं तू मद्विदेश द्वारा हेल्प लाइन सेवा सरू की गए नव आरक्चक एवन पिलाट्टून कमांडरों को छटवी वाहिनी जावलपूर में पिसीक्षन दिया जाता है पुलिस महा बिद्ध्याले सागर की का प्रिभारी पुलिस उपना महा निरिक्षक होता है मद्विदेश का सर्वोच पुलिस अधिकारी पुलिस महा निरिक्षक होता है गरह सची के अधिन काम करता है यहाँ पुलिस मुख्याले भुपाल में 1960 में भुपाल में CID मुख्याले की स्थापना पुलिस में विशिष्ट अपरादों की प्रवितियों का अधियन अनुसंधान के लिए की गई पुलिस में 15 अपराद उननीस सो बासट को अपराद इवं अपरादियों का रिकॉर्ड रखने के लिए भुपाल में ससक्त कंप्यूटर की इस्थापना की गई थी आँगे बात करते हैं हम लोग पिदेश में विविं न는 गंभीर मामलो को सुझाने के लिए छोसांस साइन्स का नाम है जवाहल लाल नहरो पुलिस अकादमी पिदेश में पुलिस वायलेस पिसीक्षन संस्थान आपका महाविद देहला इंदोर में है वायलेस के कारम के बारे में पुलिस कर्मियों की जानकारी देने के लिए इस्थापित किया गया रीवा में इस्थापित पुलिस मॉर्टर बर्ग्स ओप विसीक्षन साला कि द्वारां पुलिस के बाहन करमचारियों को विसेश पिसीक्षन की सुविदा उपलब दिक्राई जाती है बहुपाल में पुलिस याता है यात पिसीक्षन सचता है मद्पदेश भूर्थपूर मद्भारत की पित्थम पुलिस महानिदेशक स्री के एप रुस्तम जी है के एम रुस्तम जी है मद्पदेश के गठन की समय 1956 में पाँच पुलिस रेंज इस्थापित की गए जो ग्वालियर इंदोर रीवा रायपूर और जवलपूर में थी मद्पदेश में सरफ पित्थम 1956 में बीजी घाटी को पित्थम पुलिस महानिदेशक बनाय गया था जो कि उस समय का सरवोच पुलिस अदिकारी थोता था लेकिन सन 1982 में पुलिस महानिदे EHक के स्थान पर पुलिस का सबसे वरिष्ट अदिकारी महानिदेशक कर दिया गया 1894 कि कारागार अधिनियम के अंतरगत मद्पदेश के करागार निएम 1930 बनाए गया मद्विदेश सरकार द्वारा 15 फरविरी 1964 को भोपाल जिला कारागार में बंदी हित दिवस कायोज़त किया गया था मद्विदेश की कारागार विवस्था की समीक्षा उसमें सुधार के लिए 26 जन्वरी 1968 को जेल सुधार सम्ती गटित की गई याद रखना है मद्विदेश में सन 1995 सिक कारागार में बंदीरों के लिए योग सिक्षा अनिवार कर दी गई है मद्विदेश में पहली मद्विदेश में पहली खुली जेल की स्थापना नव जीवन सिविर के नाम से नवंबर 1973 में ततकालीन गुलना जिले के बरतमान में असोक नगर के मुंगावली में की गई थी याद रखना है मद्विदेश में होषऑंगाबाद में मैला जेल स्थापित है मद्विदेश की पहली खुली जेल कॉलोनी आपकी होसंगाबाद में 2010 में स्थापित हुए पिदेश में नर्सिंग पूर जबलपूर में किसोर बंदी रहे इस्थापित किये गए है कहां कहां नर्सिंग पूर जबलपूर हरीजन एबं आदिवासी पे कोष्ट की स्थापना पुलिस मुक्याले भूपाल में की गई कि मद्विदेश में सेबा संबर की पितम महला IPS अदिकारी थी आसा गोपाल मेहला पूलिस थाणा आपका भूपाल में यह कि एसोम। पिरमाड़ अरित थाणा आपका दिवास, मद्विदेश पूलिस नेट सुब्दा को पोल नेट कहते हैं तीर याद रखना है अब बात करें जेलों की बिभागी सरचना केंद्रिये जेल केंद्रिये जेल में एक पितम सैंडी अधिकारी जेल अधिक्छक होता है इसके अलावा विधिये अधिकारी चेकिस्सा अधिकारी फरवीक्चा एवं कल लियाड अधिकारी जेलर उप जेलर होते हैं राज में 11 केंद्रिये जेल हैं पितेक में बिभागी जेल अधिक्छक पदस्त हैं जिला जेल की बात करें तो मदपितिश में 49 जिला जेल हैं राज में 14 13 जिला जेलों पर बिभागी जेल अधिक्छक हैं जबकि सेस जिलों में जेलों में से जेल अधीक्छक का अतरिक्थ पिवाज जिला पिसासन की अधिकारी को दिया है। ओप झेल की बात करें तो बहततर ओप जेल है। यहाँ सभी जेलों पर विभागीये जील अधिक्छक की पद सुईकित नहीं है। इस इस्तिती में अनुविभागिय अधिकारी को पदेन जेल अधिक्षक बनाए गया अब बात करें पुलिस पिरमुक पुलिस स्थानों के बारे में राज्य पुलिस हेड़क्वार्टर आपका भुपाल है जवाहलाल नहरू पुलिस अकादमी आपकी सागर में है मदबिदेश पुलिस कॉलिज आपका सागर में है ससक्त पुलिस पिसीक्षण के इंद आपका इंदोर पुलिस मोटर वरक्स आपका रीवा पुलिस वायरलेस पिसीक्षण के इंद इंदोर पुलिस यातायाद पिसीक्षण के इंद बोपाल स्वान पिसीक्षण के इंद आप कुछ महत्पून पॉइंट पर रिचे हुए उन्हें भी देख लेते हैं मद्पिदेश लोक सिवायव का गठन 27 अक्टूबर 1956 को गिया गया मद्पिदेश के पिथम मुख सचिप थे एच एस कामत थे जबकि नर्वना दूसरे मुख सचिप थे मद्पिदेश की पहली आईएस तत्म पहली मुख सचे बनने वाली महला थी स्रीमती निर्मला बोच मद्पिदेश में पिथम विरोधी दल के नेता विस्वनात तामस कर थे जबकि पहली विपक्ष की महला नेता थी जमनादेवी मद्विदेश में पहली महला नयादी स्रीमती सरोजी नी सक्सेना रही है मद्विदेश के गठन के सरप्थम 1962 में पंचयाती राज अधनीयम लागू किया गया था पांडे समिती की सिफारिस पर जिसमें त्री स्तरिय पंचयाती राज का प्रावधान था 1965 में इसके लिए चुनाओ कराए गए जबकि जन्पत के लिए 1971 में याद रखना मद्विदेश में 1000 की आबादी पर ग्राम पंचयात, 5000 की आबादी पर जन्पत पंचयात, 50,000 की आबादी पर जिला पंचयात गठन किया जाता है अनुचित 243H के अनुचार पंचयातों को कर लगाने का अधिकार उस राज का विधार मंडल दे सकता है मद्विदेश में याद प्रावधान है जन्पत पंचयात का च्छित विकास खंड है ठीक है? आगे बात करें मद्विदेश देश का पहला राज जिसने ग्राम स्वराज की स्थापना किये 26 जन्वरी 2001 से संपूर्ण पिदेश में पिदेश में ग्राम स्वराज विवस्था को लागू किया गया मद्विदेश की ग्राम स्वराज की इस नई विवस्था में ग्राम पंचयातों की सभागोव सितीनेधी एकाई माना जाता है इसमें पितेक ग्राम में एक सभाँ होती है पिक्रिया के जिम्मा राज सरकार के बिभेख पर निर्भार करेगा अनयका नहीं 73 समिनाद संसोधन विधियक 1992 की अनुसार 243 जाय में पितेक पाँच बरसों में पंचायत की आर्थिक रिस्तितिगी समीक्षा के लिए एक बित आयुकी इस्थापना का प्रावधान है मद्विदेश में पंचायती राज प्रावधान लागू करने दू राज निर्वाचन आयुक को गठन 29 जन्मरी 1994 को स्री लुहानी के अध्यक्षा में हुआ था इस आयुक ने 15 अप्रेल 1994 को पंचायतों की चुनाव संबंधी अधिस उचना जारी की थी मद्विदेश ने सन 1961 में मद्विदेश नगरपाल का अधिनियम 1961 पारित किया इस अधिनियम के पास होने के पस्चात राज में पूरुप के सारे अधिनियम समापनगरी अधिनियम समाप्त हो गए है अब बात करते हैं आगे 74 समिधान संसुधन अदिनियम 1992 का अनुपालन करने वाला देश का पहला राज्य है मद्धपिदेश मद्धपिदेश ने 30 दिसंबर 1993 को विधान सभा में मद्धपिदेश नगरपाली का विदेयक पिस्तुत किया था ठीर याद रखना है बिन्धपिदेश जो मद्धपिदेश का ही यंग है मैं 1907 में दतिया में नगरपाल का की स्थापना की गी थी लेकिन इससेपूर 1864 में जवलपुर महा कौसल चित में मद्धपिदेश की पहली नगरपाल का स्थापत की जा चुकी थी ठीक है याद रखना मद्पिदेश सरकार ने 2002 को इंदोर भोपाल जवलपुर ग्वालिया रोज्जयन के महापौरों के कैमिनिट मंत्री का तथा अन्य नौ को राजमंत्री का दर्जा दिया था ठीक है मद्पिदेश सासन ने ग्रामों की समस्याओं को कतुरित भा इस्थानी है इस्तर पर निराकर्ण करने के लिए आठ अगस्त 2004 को ग्रामीड सचिवालाई की विवस्ता की है मद्पिदेश में नगर के महापौर का चुनाव नगर की जनता के द्वारा फित्यक्च रूप से किया जाता है यो पांच वर्स के लिए होता है मद्पिदेश के जिलाद जिलाद जनगरना अधिकारी के रूप में कार करता है सम्मीदान के अनुशा 318 के इंतगत मद्पिदेश में राज्च लोक सेवायोक के सदस्थों के बेतन बत्ते वा अन सेवा सरतों का नेधार राजपाल द्वारा किया जाता है मद्पिदेश में लोक सेवायोक का मुख्याला अपका हिंदोर में है मद्विदेश में सारविजनेक जीवन में व्याप्त विष्टाचार को दूर करने के लिए लोक्त आयक्त नामक संस्था की इस्थापना की गई जिसकी निकती राजपाल करता है मद्विदेश विवधान सबाव 1981 में लोक आयक्त विद्वारित किया गया जिसे राष्टपती की मंजूरी के बाद अधिनियम के रूम में लागू किया गया जबकि पहली बार 1975 में यह विद्वारित किया गया था सम्मिधान के अनचे 316 के अंतगत के तहट राजलोक सेवायू के अध्यक्चो सदस्य अपने पद से 62 वरस की आयू में सेवानेवित हो जाते है एकानवेवे सम्मिधान संसुधन अधिनियम 2003 द्वारा मद्विदेश बिधान बंडल में मंत्री परिषद के सदस्यों की संख्या बिधान सभा के कुल सदस्यों की 15% से अधिक नहीं होगी दातवाला तथा हनुमंत राओं सम्म्ती जिलाने उजन से संब्दित थी याद रखना है अधिस उचिस संब्दी च्छावनी संब्दी नगरिये निकायों से संब्दित थी रफीक जकारिया संब्दी का संब्द नगरिये निकाय से था आँगे बात करते हैं मद्विदेश देश का पहला राज्य जिसने इस्थानिय नगर निकायों में महिलाओं को 50-30 आरक्षण की वेवस्ता किये राज्य सत्रक्ता एक किष्थापना मार्च 1964 में की गई मद्विदेश की सभी पंचायतें कम्प्यूटरी कित्प होगी राष्टिय इगवर्नेंस कारक्रम में 30-30 पंचायतों के माध्यम से आम लोगों को मिसन मोड प्रोजेक्ट में सामिल किया गए जनोपयोगी 23 सेवाएं उपलब्द कराने के मकसद से पिदेश की सभी 23,000 बारे ग्राम पंचायतों के कम्प्यूटरें की कारवाई शुरू की गई सो सासन एबं नीती विसलेशन स्कूल राज सासन द्वारा बोपाल में स्कूल की स्थापना 2008 में की गई थी तो यह था आपका राजनेतिक एवं पिसासनिक परीदिस 19 वा चेप्टर आंगे हम लोग बात करेंगे जन जाती है परीदिस के बारे में ठीक है याद रखिए नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं मद्वेदेश सामान ग्यान के बारे में तो याद रखिए हम लोग अभी तक 19 चेप्टर खत्म कर चुके हैं 19 वा चेप्टर था आपका राजनेतिक एवं पिसासनिक परीदिस इस अभी मद्वेदेश के परीदिस में था इसमें बात करने वाले हम लोग जन जाती परीदिस के बारे में जैसा कि आपको पता होगा म मद्वेदेश में काफी जन जाती पाई जाती है सबसे जानदा इसलिए यह टॉपिक मद्वेदेश की परीच्छाओं के लिए इसपेशल बहुत थी महत्वों है ठीक है तो सबसे पहले बात करते हैं अनुसूचित जाती के बारे अनुसूचित जाती समीधान के अनुचित तीन सो एकतालीस में सूची बद्द जातियां अनुसूचित जातियां कहलाती है क्या वो समझना है आपको सम्मिधान के अनुचित 341 में 3-4-1 में सूची बद जातियां आपकी अनुची जातियां कहलाती है जनगरना 2011 की अनसार राज में अनुची जाति की कुल संख्या है 1,13,42,320 फिर से सुन लिजिए 1,13,42,320 जो राज की जन संख्यागा 15,630 है जो कुल राज की जन संख्यागा कितना पितिसत है 15,630 चमार जाति राज की सबसे बड़ी अनुचित जाती है अन जातियों में आपकी खटेक राज की दूसरी बड़ी जन जाती है भंगी, बलाई, बेडिया, लखारा, बसोड, तिरमोक्त बेडिया नामक अनुचित जाती सागर जिले में निवास करती है बेडिया नामक जो अनुचित जाती है ए आपकी सागर में निवास करती है जो बैस्यावित्ती से बंसा अनुगत रुख से जुड़ी है सरकार ने इस पिथाप से मुक्ती ही तू किस से बैस्यावित्ती से मुक्ती ही तू जवाली योजना चलाई बेडिया जन जाती में जो बैस्यावित्ती थी उसे मुक्ती करने के लिए भटाने के लिए वसोड अनुसूचित जाती वाला घाट में निवास करती है जोकी बास सिल्फ में फारंपरक थे जनसंख्या की दृष्टी से सरवाधिक अनुसूचित जाती आपकी इंदोर में पाई जाती नियुन्तम अनुसूचित जाती आपकी जाबुगा जिले में पाई जाती जनसंख्या के मामले में सबसे जाना अनुसूचित जाती कहा पाई जाती है इन दोर में जन संक्या की दृष्टी से सबसे कम जन संक्या जन जाती जन संक्या पाई जाती है जावगे पितीचत की दिरिष्टी से सरभादिक अनुसूचे जाती ऑजळेन में 26ión24 pittisat नेउनतम जाबुआ में 1.7 पितीसत तो याद रखना जन संख्या की मामले में इन दोर पहले नमबर पर और सबसे लाश्ट में है जाबुआ और पितीसत के मामले में और जन पहले नमबर में जाबुआ सबसे नीची ठीक 2011 की जनगरना करिमसार अनसूचित जातियों का लिंगन पाथ 920 है यानि की 1000 पूर्सों पर 920 महिला है ठीक है 2001 में ये 950 था शाक्षात्तर दर की बात करने तो 58.6 पितीसत है सरवादिक साक्षात्ता बाला जिलाग का बाला गाठ है मद्विदेश की दहिया जाति को अनसूचित जाति में सामिल किया गया है ठीक है अब बात करते हैं हम लोग अनसूचित जन जाति के बारे में अनसूचित जन जाति 2011 की जनगरणा के अनुसार अनसूची जनजातियों का पितीसत मद्विदेश में 21.1 हिस्साइस का जबकि संख्या इसकी है एक करूर 53,16,784 जो भारत में सरवादिक है राजी की कुल जनजाति आबादी में भीलों की जनजातियों सबसे आदेख्या पितीसत में दूसरे नमबर पर अनुसूची जनजातियों के लिंगन पात है 975, कितना है? 975, एक हजार पूरसों पर 975 महिला है अनुसूची जनजातियों में सरवादिक इस्ती पूरुस अनुपात राज बाला जिला है आपका बालहगाट यहां 1050 महिला है एक हजार पूरसों पर 1050 महिला है ठीक है? राज जी के बावन जिले है जिलों में जनजातियों का निवास है यह पी उनकी संख्या में अंतर है क्योंकि अब बावन जिले हो गए आपके ठीक है जनजातियों का दो पेटियों में ज्जाबुगा से सत्कोड़ा परवत्त और मैकाल परवत्त से बगेल खंड़क तक भारी सा केंद्रण है धार जाबुगा मंदला खरवुण में पचास किती सत्स से अधिक आवादी जनजातियों की है धार में सरवादीक जनजाति पाई जातीयों जनसंख्या में उक जनजाती संख्या है नियुन्तम जन संक्या की बात करें तो भेंड में 6131 पिती सत्की दिरिष्टी से सरवादिक अनुसुचित जान जाती है अली राजपुर में नवासी पिती सत्य वो सबसे कम है भेंड में तो याद रखना जन संक्या में सबसे जाना दार में और पिती सत्में अली राजपु टीक है आंगे बात करते हैं मत्विदेश की तीन मत्विदेश की तीन बड़ी जंजातियां बील गौन कोल है विशेश पिछडी घोसित जंजातियां की बात करें तो कैंसर का नहीं राजी की तीन जंजातियां को विशेश पिछडी जंजातियां को विशेश पिछडी जंजा विकास के लिए राज इस तरिये विकास प्राधीकर्ण का गठन किया गया मद्पिदेश का वाला घाट जिला हलवा जन जाती का मुख निवास इस्थान है जवलपूर माडिया का तथम पिद्पिदेश खेरवा जन जाती का निवास इस्थान है मद्पिदेश में 1964 में आदिम जाती कल्याण विवाग की स्थापना हुई थी जन जाती है सो देवं विकास संस्थान आपका भोपाल में हैं ठीक आगे बात करते हैं देश का पहला आदिवासी संचार केंद जाबुगा में हैं मत्पिदेश का नहीं है देल्स का देश का पहला आदिवासी संचार केंद जाबुगा में मत्पदेश के अमरकंठक में केंद द्वारा आधिवासी परसोत हेतु इंद्रा गांदी आधिवासी विस्विध्याले खुला गया तो पूचलेगा इंद्रा गांदी आधिवासी विस्विध्याले का है तो याद रखना अमरकंठक में देश का फैला आधिवासी संचार के अंद का है जहाबुगा में। बेगा मूलता दच्छन भारत में पाई जाती है मंडला जिले में बिसेश कर बेगा चक नामकिस्तान पर बेगाओं की संक्यासरवादित है बेगा जन जाती में गौमास खाना वर्जित है बेगा जन जाती में पंचायत विवस्ता होती है जिसमें पांच पिकार की पंच होते हैं मुकदम, दीवान, समरत, कोटवार, दवार मुकदम गाओं का मुकिया होता है सहरिया जन जाती का सर्वादि घनत ताप का वालियर संभाग में मत्यपिदेश आदिवासी बित एवं विकास निगम की स्थापना इंडियन कंपनी एक्ट 1956 की धारा 25 के इंतर्गत की गई थी निगम द्वारा आति के मुम्रोजगा रियोजना का क्रियानमन एक अप्रेल 1995 से पहरम किया गया पारदियन जन जाती के साथ गिने जाने वाले बहेलियों का भी एक उपगरब जो कारगर कहलाता है या केवल काले रंग के पक्षियों का ही सिकार करते हैं कोरवा जन जाती की पंचयात को मियारी कहते हैं मद्पिदेश मद्पिदेश के अली राजपुर के भावरा में विसके पहले भेली समुदायक रेडियो केंद्र आरम होने के बाद जन जातियों का भोगोलिक बितरन बात करते हैं जन जातियों का भोगोलिक बितरन तो मद्ध आदिवासी चेत इस भाग में आपका होसंगबाद बैतूर नरसिंगपुर जबलपुर हर्दा रायसें आदि जले संबले थे यहां पर गौण्ड कूरकू जन जाती निवास करती है पर आपका पूर्वी आदिवासी चेत इसके अंदर गदापका सीधी सतना सहडोल रीवा जले हैं इस चेत में निवास करने वाली पिनमुक जन जाती आपकी कोल है कौनसी है? इसके अतनि गोण्ड जन जाती भी यहांपर निवास करती है पश्चमी आदिवासी चित, इस चित में आपका धार जागुआ, बरबानी खंडवा बुरहानपूर, खरगोन, रतलाम, आदीजिले समले थे जहाँ पर मुक्रूप से भील जन जाती पाई जाती हूँ साथ ही इसकी उपजन जातिया हैं विलाला, वरेला, पटलिया भी निवास करती हैं तर आपकी दश्चडी, आदिवासी चित, इस भाग के अंतरगत आपका बालागाट, मनला, डिन्डोरी, सिवनी, छिदवाड़ा समले थे इस छेत में निवास करने वाली मुख जन जाती, आपकी बेगा चक के बेगा, डिन्डोरी, साथी भरिया, पाताल कुट, छिदवाड़ा, गौंड, मडिया, हलवादी हैं फिर उत्तर उत्तरी, उत्तर एबं उत्तर पश्चमी, इस भाग में आपका ग्वालियर, भिंड मुरेना से उपरी, टीकमगर, छतरपूर, सागर, दंबो, जिले, सामले, जहाँ पर सहरिया और सौर जन जाती निवास करती है, अब आप लोग बात कर लेते हैं, जन जातीयो इसका मूल देविडियन है, गोडों की उत्तर पत्ती तेलगू के कौंड सब्दे से हुई है, जिसका रहत है परवत, अर्था तेया जन जाती परवतों पर निवास करती है, इस इन में अनेक पिकार के विवाय होते हैं, दूदलोटाना, पठोनी, चड़ विवाय, लम सैना तो याद रखे, उंच लेता है, कि गोडों जन जाती में, कौन से विवाय होते हैं, दूदलोटाना, पठोनी, चड़ विवाय, लम सैना, गोडों जन जाती में बर द्वारा, वदू मूल नहीं चुकाने की स्तिती में, वह भावी ससुर के यां सेवा करता है, जिससे खुस लामनाई कहलाता है, इसके साथ पिरमुकते वारें, गोडों जन जाती के साथ पिरमुकते वारें, वीदरी, बखपंती, हर्डीली, नवाखानी, जवारा, मडई, और छेता, इसका पेज, इसका पिरमुक भोजन है, पेज, इसका पिरमुक भोजन है, ठीक है, आंगे बात क मत्विदेश की गौंड जन जाती में भाई का लड़का व बहन की लड़की अत्वा भाई की लड़की व बहन का लड़का में विवाय का पिछलने जैसे दूद लोटावा विवाय कहा जाता है मत्वेदेश की गौण्ड जन जाती बेहुसाय के आदर पर कई उपजातियों में विभाजे थे जैसे लोहे का काम करने वाली अगरिया मंदिरों में पूजा पाट करने वाली पिधान पंड़ताई या तांतर किरिया करने वाली वोजा कहे जाते हैं गौण्ड गोत समाज है तता परिवार पित्त सत्त्रात्मक है ठीए गौण्डों के घर में अथीतियों के लिए बंगला होता है गौण्ड इस्तिनियां गुद्ना पर दिये हैं मुडियाओं के समान गौण्डों में भी भोटुल पिता पाई जाती है गौण्डों में दो पिर्मुक बर्गों में विवक्त है राज गौण्ड और धुर गौण्ड मड़ई गौण्ड और उसकी उपजाती हों का एक सांस्क्रित मेला है मड़ई गौनों के पिरमुक देवताओं की बात करें तो पिरमुक देवताओं में सामेल लें आपके हिंदू देवताओं के साथ ठाकुर देव, माता भाई, दूला देव, बाधिसुर, सूरज देव, खेर माता, ग्रम देवी इनके पिरमुक देवताओं पिरमुख नित्तों की बात करनें तो कर्मा सेला, भडोनी, सुगात दीवानी, विरहा सजनी, कह रवा, इनके पिरमुख तेवहारन फिर बात करते हैं भील जन्जाती के बारे भील जन्जाती मत्पिदेश की पिरमुख सबसे वड़ी जन्जाती भील जन्जाती है इसका मूल है Proto-Australide परिवार माना जाता है भील जन्जाती का सांक्यंद्रन पिदेश के पष्च्मी चेत जैसे की धार जावूआ पष्च्मी निबाड में है भील सब्द संस्कित भासा के भिल सब्द से बना हुआ यह भी माना जाता है कि भील सब देविट भासा के भील या भील से बनाए जिसका अरत होता है धनुस भीलों के मकान को कू कहते हैं या मुक्ता जाबुआ में निवास करते हैं भील भील जहां रहते हैं उस जगे को फाल्लया कहते हैं इसकी उपजातियों की बात करें भील की बरेला भिलाला पटलिया रथियास बेगास इसकी प्रमुक उपजातिया हैं भीलों के पारमपरे परवें गोल गदेडु भगोरिया चलावाडी जात्रा ठीक है आँगे बात करते हैं पितोरा भीलों का पिसिद्द चित्थ है और स्री पेमा फाल्या उसके सेष्ट खलाकारें 1987 में सिखर सम्मान मिलाता है मत्पदेश के जाबुआ जिले में आईजित भगोरिया हाट साथ दिवसी परवे भीलों का पिसिद्द पेड़य परवें जो होली के अउसर पर आईजित होता है भील जन्जाती में बिवाय की परंपरा में अपवहरन, विहार, अर्थात कन्या का हरन करके बिवाय करना बहुत पिछले थी गोल गदेडो मत्पदेश की भील जन्जाती द्वारा होली के अउसर पर आईजित किया जाता है भील संसार की सबसे अधिक रंग पिरिये जन्जाती है, भील इस्त्रिया विष्ट की सबसे अधिक गहना पिरिये जन्जाती है पिरिये इस्त्रिया होती है इसकी गहना पहनती है भील सौभाव से तुनक मेजाज होते है यहां तक की जरासी बात पती चला कर राध्या करने में नहीं चुकते हैं भील तो भीलों से आपको बचके रहना है भील प्रेया ताड़ी पीना, मक्का खाना परसंद करते हैं भील जन्याती का प्रमुखा दुकदार रावड़ी है भागोरिया भीलों का प्राक्तिक प्रियनित है थिराप कियाती है बेगा कौँसी है बेगा जन जाती है मद्वदेश के दच्चिर छेत में बेगा सरवादिक मत्पूर जन जाती है यह गौन्डों की उपजाती है उपजाती है इसकी भरोतिया, नरोतिया, रेमेना, कठमेना इस जन जाती पर लिखी गई पुस्तक है बेगा इसके रचेता है बेरियर, एल्विन याद रखिए कही बाद पूँच लेता है इस मुख को सबसे पहले तो पूँचेगा आपसे अगर पूँच सकता है इन में बेगा जन जाती में बासी भोजन की परंपरा है बेगा जन जाती में समय के इनुसार तीन भोजन होते हैं सोबय का बासी, दुपर में पेच, रात्री में वियारी पिछलेते हैं इनके पिरमुक नेत हैं कर्मा, सेला, परदोनी, फाग साज इनका प्रिये बैक्च है जिसमें इनके देवता बूडा देव गवास करते हैं ठाकुर देव गाउं की भूमी के देवता हैं बेगा बेवार या पुंडु क्रिती घूंब किसी करते हैं जबकि बारी नामत खेती पत्दिती गोण्र चैनजाती द्वारा अपनाई जाती है बेगा जन strizes इनकी बसावर्ट को सहराना कहा जाता है, इसका मुख्या होता है पड्टे इस जंजाती का मूल निवास है आपका साहबाद जंगल कोटा राजिस्ता सहरिया अपने आपको भीलों का छोटा भाई कहलाने में गोरानुवित अनफ़ाव करते हैं सहरिया मदकदेश के उत्तर पर्ष्चमी भाग गुना सिवफुरी बेंड मुरैना में पाए जाते हैं सहरिया जड़ी बूटियों की पहचान में सिद्ध हस्त होते हैं कि इन सरकाद वारा गोसित बिसेश फिचडी जंजाती है फिर आपकी भारिया क्या है भारिया जंजाती भारिया या द्रविडियन या कोलिरियन समू की जंजाती है पाताल कोट छिडवाडा की भारिया आदिम मानो जैसा जीवन जी रहे हैं भी भी भारिया जिस स्थान पर रहते हैं उसे डाना कहते हैं भारिया में चूड़ी पिता पिचलित है इसका मुख भोजन पेज है महुआत और आम की बीजों का रोटी वर्सा रितू में खाते हैं लोग इनकी बोली है भर नौटी राजा करण दियो को भारिया अपना पूरवज मानते हैं इसमें चाल पिकार के विवाय होते हैं मंगनी, लम सेना, राजी वाजी और फीदवा विवाय ठीक है भरम सेतम, करमा सेल, शेला इसके पिरमुख नेत हैं भरिया जाती है इनके पिरमुख देवता हैं बूड़ा देव, दोला देव, वरुआ और नाम देव देव, दहिया, खेती करने वाले भरिया अब स्थाई करसी करने लगे हैं सन 1981 में, जन्गर नामें पाताल कूट के भरियाओं को जंगलिया के भी जंगली नाम से सम्मोधित किया गया था भरिया सब दिवास्तिव का बास्तिवे करत ग्यात नहीं है भारियाओं की बाचित परंपरा अत्यतिक सम्मेथ है, गीत कथा गाथा पहलिया आदी इनके पास भंडार हैंके ठीक, आँगे बात करते हैं कोल, कौन सी जन्ग जाती? कोल जन्ग जाती कोल जन्ग जाती कोल जन्ग जाती का मोल निवासिस्तान आपका रीवा के वर्दी राजाचित के कुराली को माने जाता है कोल गाओं या सहर की समीब अपना अलग महला बसा कर रहते हैं इसे टोला कहते हैं या मद्विदेश की तीसरी बड़ी जन्ग जाती है इनके दो मुख और बाग हैं कौन से? रोहिया और रोदेला इनका दहका नित अतेंथ पिसिद है कोल जन्ग जाती की पंचायत को गोहिया कहा जाता है कोल कभी सासक भी रहे है कोल राज्ज कभी चोल पांड़ाओ तथा केरल राज्ज की तरह था फिर आपका कोरकू कोरकू जन्ग जाती मद्विदेश की कोरकू जन्ग जाती एक आदम जन्ग जाती है जो मद्विदेश के दच्छडी जलों में नवास करती है अधिकांस, कूरकू, होसंगबाद, पश्चमी सत्थोडा, पूरवी नवाड, बैतूल, छिदवाड़ावें बसे लिए इनमें कई विवाय पेचले थे जैसे लम जना या लम सेना विवाय, चितोडा, राजी वाजी, विदवा विवाय, हट विवाय आदी इनकी चारो जाति पतरिया, रोमा, दुलारया, और बोवई, खम स्वांग, इसका पिसिक, पिसिद नित पिदान नाटक है, जिट के पास जमीन जैजाद है वे राज कूरकू कहलाते हैं, खूरकू समदा एक गोत चिन से बदा है, सम गोतरी विवाय वरजित है, मिर्तकों को दखनागनी की पि मिर्ति में लगड़ी का मिर्ट तक स्थम मंदा लगाते हैं, कूरकूओं में मिर्त संसकार में सेडोली पिथा का बिचलन, पढ़ियार और भूमिका, कूरकूओं के अती सम्मानित ब्यक्ति होते हैं, गोंडों की एक साखा अगरिया है, जन्जाती का पिर्मुक बेउसाए, लोही को गला का रोजार बनाना है, इस कारण यह अगरिया कहलाते हैं, यह उदर, दाल, कुस्व संकेत की रूम में उप्योग में लाते हैं, अगरिया जन्जाती के पिर्मुक देउता लोहा सुर है, जिनका निवास इस्थान धदकती हुई भट्टियों में माना जाता है, अगरिया लोग अपने देउता को काली मुर्गी की भेंट चड़ाते हैं, इनका प्रेभोजन सुगर का मास है, अगरिया का, प्रेया की पार जन्जाती का मुक निवास भोपाल, रायसेन सिहोर जिलों में है, ठीक है, प्रेया आपकी पनीका जन्जाती, पनीका मुकता च्छतीसगर के बिंद पिदेश की जन्जाती है, या मद पिदेश की सीधी और सहडोल में पाई जाती है, इस जन्जाती के लोग कवीर पंती है, कभी रहा भी कहत लाते हैं लोग कभी रहा मास मदिना का सेवन नहीं करते हैं सूर इंद हनुमान दूला देओ भूडी माता मरी माता उल्डी वाई आदी की पूजा करते हैं पनी का मुक्तब बुनकर जन जाती है जो परंपिरेक रूप से बस्तों का निर्मार करती है फिर आपकी खेरवार जन जाती खेरवेक्च से कथा निकालने के कारण खेरवार कहलाने लगी है इस जन जाती का विवरण उमरिया सीधी अनुक्पूर सहडोल में मिलता है खेरवार मुंडा समुग की प्रमुक जन जाती है पन्ना चतरपुर में खेरवार खेरवार जन जाती को कौंदार की नाम से जाना जाता है तरे आपका बंजारा बंजार जन जाती कभिलाई पदिती का प्रभाव आज भी है इस पर बंजारा का मूल परदुभाव, राजिस्तान से है, इसके इनका निवासिस्तान निवारचित में, बंजारा लोग गाउं की वसावट को टांडा कहा जाता है, टांडे का पिदान अत्वसरदार नायक कहलाता है, बंजारा जन्यती में फटेल, सरपंच कपद भी नायक समालता है, ठीक है, कभीले, कभीले का एक मुखिया होता है, जिसे नायक कहा जाता है, बंजारा इस्तिरी है, संसार की सरवाधिक, सिंगार, प्रिये जन्जाती है, प्रिये जन्जाती है, पहले यह जन्जाती है, वालद लात कर लाती थी, अथाच बेलों पर, लात कर जीवन फोई लोगी सामगरी बिक्राय करती थी अब इनका प्रमुक बेवसाय पसुचारण हो गया है यह जन्जाती सिक्धरम से प्रभावित है बंजारा विस्व में पिथम कंगी की अविस्कारक है तलवार एबं डंडा वेली बंजारा जन्जाती की प्रमुक नेत्वी है फिर आपकी ध जन्जाती द्धानक जन्जाती की लोग मुकता भेंड मूरेना उज्जन रतलाम जाबगा इंदोर सतना है में निवास करते हैं बंग सब्दी की उत्पति संक्रित के धनूस इवी जिसका रतुत्ता है धन्यूस रखने वाला इनमें वीवाय सामंता वालावस्था में हो जा जाती है जिसका एक नाम का दूला देड मुद्वार मद्वदेस का अलब संक्यत जन जाती है बिंज बार जन जाती मद्वदेस के बाला घाट और विला में निवास करती है यह मुल्ता बिथविदियन परिवार के है इनका उधगं बिंद्यान चलपर worship माना जाता है पंचायत का मुखिया पटेल अथवा गोटिया कहलाता है ठी तो यह थी आपकी तेनों को जन जाती है अब हम लोग एक चार्ट के रूप में देख लेते हैं मद्विदेश की जन जाती है उनका निवासिस्थान यह आपकी जन जाती हैं यह उनकी उपजाती हैं को यह निवासिस्थान उनकी जहाँ है सबसे पहले बात करते हैं गोंड इनकी उपजाती हैं परदान, अगरिया, ओजा नगर्ची, सोल, हास इनकी निवासिस्थान है पिदेश की सभी जिलों में मुक्ता बिन्द और सत्पुड़ा अंचल भील बरेला भिलाला पतलिया इनका निवासिस्तान है धार जहावुआ खरवोन बेगा उपजन जातिया इसकी मिंजवार नरोतिया भरोतिया नहर राय रेमेना कठमेना मन्दला बाला गाट सहेडोलन के पिरमुक निवासिस्तान है क पोथरिया, रूमा, दोलारिया, बोवई या बोड़ई, खंडवाग, रहसंगवाद, बैतूल, शिदवाड़ा, देवासन के निवासेता, भारिया, भूमिया, भुईहार, पंडो, शिदवाड़ा, जबलपूर, मंदला, सहडोल, पंड़ा में पाई जाती है, कोल, रोहिया, रोतिला, रीवा साथना सहडोल सीदी में पाई जाती है, मधिया, आभू, जमाडिया, दन्डामी, माधिया, मेठा, कोई तुल, जबलपूर, मंदला, सहडोल, पंड़ा, चेतवाड़ा में पाई जाती है, सहरी आपकी गुना सिवकरी मुरेना सिवकोर गौालिय विदीसा राजिगड में सब और एच्छतरपूर पन्ना टीकमगड सागर दमोर राजिगड में अगर यह जन जाती मंडला सीधी सहडोल पनीका सहडोल सीधी में पार्थी भोपाग सिवकोर रायचन में खेरवार आपकी सीधी सहडोल पन्ना चतरपूर में पाई जाती ठीक मतप्रेश के पिरमुक आदिवासी नित्थ हैं ठीक नित्थ हो गए आपकी नेत्थ और छेते आदिवासी बिलमा बेगा जन जाती गंडी गोंड रीना गोंड छे मामंडला चटकवरा कोरकू मटकी मालबा गोंचो गोंड बिनाकी भोपाल किसकों द्वारा तीना गोंड रागनी वालियर दादर बुंदिलखन गरवा डंडिया निवार के बंजारे सुगा मेकालजणी जन जाती यह होग आप युवागर है जन जाती और युवागर है मुडिया गौंड में घोटुल, भुया, इद्धांगरवांसा, भारिया, रंगबंग, उराओ, धुमकोरिया, मुंडा, गती ओरा, टिक, गती ओरा अब बात कर लेते हैं, ये भी बहुत ही मत्पून है अनुसोचे जाती और जनजातियों के कल्यार ये तो राज्य की योजना है राजसरकार ने जो योजना चलाएं, उन्हें दिख लेती है अरुडीमा योजना याद रखना है, अरुडीमा योजना जनजातियों बड़ की स्वास्त के बिती जागरू करना इसका मुख उद्देश है फरहाज की जवाली होजना बैस्या बिती में उल्जी जनजातियों की समस्या से सम्मन्दे सासंद्वारा जवाली होजना मुरेना, गुनाग, गुवालिय सिपुरी, राजगर रतला, मंदसों, कुच्चेन, सागर जिलों में सुरूंगिये गई फिर राज अनपूरा योजना उननीस सो जन्यान बेसे दो जार में अनसुचिज जाति योजना, इस योजना में जन्याति ये छेत्रों में निस्वल्ग, चिकिस्था सुग्दा उपलव कराई जाती है संखना योजना, आधिवासी छेत्रों की विकास पिक्डिया में बिद्ध्या लेयों, गुवागीदार बनाना र्याप की कन्या साक्षर्टा परुथान योजना, अनसुचिज जाति ये और अनसुचिज जन्जातियों की कन्याओं में साक्षर्टा बढ़ाना फिर पितिष्था योजना, सिर्फर मेला डोने की कुपित्था को समाफ्थ करने के लिए अंतिवधर कारकरम एक नवंबर 1994 में मद्वधे सरकार द्वारा, तेरह नभी ने योजना इस्तकार करम के तायर किरियान विद की गई, कौन-कौन सी हैं तेरह, पहले ये नव जीवन योजना, ऐसे जन जाती है सदस जो रोजगार की खोज में सहर की और पलायन करते हैं, लेकिन निर्धनता ए जालते हैं, ऐसे आवासी उन परिवारों को इस योजना के अंतगर रियायती मूल पर भूखंड उपलब्द कराया जाता है, दूसरी है वसंद्रा योजना, इस योजना के तहत आदिवासी भूमी इन, किर्षकों को किर्षी योग भूमी खरीदने हैं तो, दस बैस के चौत्र हम्दय सद्रावलां योजना है, थी साथ अनुदान दिया जाता हैraum, छोत्र हम्द योजना स्वालल संद्राव लंभन यूजना के अंतरवें कि अनुसुचित जाते हैं, जन जाती वारq की लोगों के लिए आधुन देर्श अंपासिक वार्म, फोल्टि फांग ऑ प्रावतान है तरहे पपनपुत तेयोजना के अंतरवे अनुसुचित जाती जन जाती वरके बेर रजजगारों को ओटोरिक सा मेटाडोर आधी खरीदने के लिए आसान किस्तों में रिड़ पिदान किया जाता है प्रे आपकी आँगे निर्मित योजना इस योजना के तहाथ अनुसुचित जाती जन जाती वरके सरथसों को इंजीनियर्स आर्ट आर्किटेक्चेश्चयर्स तथा डिप्लोमा धारी इंजीनिर्स द्वारां भवन निर्मार तथा अप्र इसी समध्य एसी समध्य में कोई ट्रेक या बस करने के साशन्द और रेड़ एवाँ अनुदान दिया जाता है फिरे आपका सहारा यूजना, अनुसूचित जाती और जन जाती के निसक्त एवं कमजोरूए लोगों के लिए सामां रोजगार सहजित करना, इसे दित करना लक्ष जाए फिरे आपकी सहकार यूजना, इसे दित कर दिता के अन्य सरोत्नों से अनुसूचित जाती और जन जाती के स्थ्रमकों को पित्यक चलाब दिलाने का प्रयास किया जाता है। ग्यारवी आपकी न्याय निकेतन योजना इस योजना के अंतहत अनुसूचित जाती जन जाती वर्के वकीलों को फेक्टिस सुचारू रूप से चलाने तना आसुविधा से बचने के लिए न्यायलायों के निकट अभी भासक कर चुपलद कराया जाता है। फिर धन वन्त्री योजना इस योजना के अंतरक्त बार भी है। इस योजना के अंतरकत अनुसूचित जाती जाती वर्के एलोपेथिक अत्वा आजविधे चिकत सवों को स्वेम के मूझ लेस्थान पर अत्वा जनपद मुक्यालाय पर निजी प्यक्टिस के लिए आर्थ अनुसूचित जाती जन जाती की सहकारी समतियां बनाकर उन्हें आवस्थक सुग्दा उफलब्द कराई जाती है। फ्रे अनुसूचित जन जाती बस्ती विकास योजना इस योजना का मुक्ष देश ग्रामीड नगरी चित्रों में अनुसूचित जन जाती वहुल ग्राम देन्डोरी अनुपूर छिदवाड़ा सीधी उमरिया अली राज को खंडवाज सहडोल वालागाड जबलपूर होसंगाबाद में 25 एक लब आदर्स संचाले थे वर्स 2056 में इन्हें विद्यालयों में सीवी एसी फाटकरम लागू किया गया है वर्स 2015-16 में एक लब आदर्स आवासी विद्यालय मंडला चित्कूर सतना खरगों सिंग्लोगली में सुईकित किये गए ठीक है आप लोगों से एक सूचना देना चाहूंगा है कि इस तरह कि जो भी आपके चैप्टर हुआ करें जिसे किसी को फायदा हो रहा है तो आप सेर जरू कर दिए उससे कई लोगों को बता दीजिए करिएगा क्योंकि अगर मेरी वज़े से या आपकी वज़े से इसी एक जिंदगी की अगर किसी एक इनसान की जिंदगी में खुसाली आ रही है तो इससे बड़ा कोई काम नहीं हो सकता है ठीक है याद रखिए अगर मेरी वज़े से या आपकी वज़े से इसी एक इनसान की जिंदगी खुसाल हो रही है तो इससे बड़ा कोई भी काम न नहीं है याद रखिए अन्सूचित जन्जाती वालिका हे तु साइकल रख रखाओ योजना इस योजना अंतर का सिक्षा विभाग द्वारा कप्छा नौबी की जिन आदिवासी वालिकाओं को साइकल पिदान की गई है उन्हें कप्छा ग्यारीवी में प्रवेस लेने पर स प्रवेस में पित्थम दूतियों तितिये स्थान प्राप्त करने वाली आई दिवासी चात्रों को फुरुषकुत किया जाता है कप्छा दस वी में प्राप्त प्रवी नियंतर रखने वाले विद्ध्यार्थी को अत्रिक्ष पुरुसां रासी 11,000 रुपे दिया जाने का प्रावदाने प्रयापकी रानी दुर्गाबती पुरुषका मत्वधिस मात्मे में सिक्षा मंडल की कक्चा दस वी और वार्वी बोर्ड परीका में अपने संब्रग में पित्थम दूतिये तितिये स्थान प्राप्त करने वाली पितिवेवार आदिवासी चात्रों को विध्यार्दियों को अत्रिक प्रोसाहन रासी ग्यारे हजार लुपे के रूमें दी जाती हैं ठीड़ फिर आपकी साक्षरता के छेत में सरफ्षेष्ट कार करने वाली ग्राम पंच्यातों को पुरुसका प्रात्मिक सिक्षा के लोग व्यापी करन तथा अनुसूचित जन्जाती बर्ग के प्रात्मिक सालाओं में करवाने तथा साला त्याग की प्रविति को रोखने के प्रयास करने वाली नवसी आधिवासी फिकास करने अनुस सरफ्षेष्ट ग्राम पंच्यातों को पुरुसकाल 25,000 रुपे के मान सिरासी विधान की जाती है सिबिल सिवा फ्रोज सहान योजना राज सासन ने संग लोग सिवायों तथम बद्देश लोग सिवायों द्वारा आयजित की जाने वाली सिबिल सिवा परीक्षाओं में विविन इस तरों पर सफल होने वाली अनुसुचे जाती जन जाती की अभ्यारतियों को फुरोज सहान रासी देने का प्रावधान किया गए सही योजना दोजार तीन चार से स्विकित की गए फ्रे आस्रम सिदेश के वनांचल और दूरस छेत्रों में जहां सेट्रिक सुग्दा उफलब्द नहीं है आवासी विद्याले की रूम में आवासी विद्याले की रूम में आस्रम साला की विवस्था अनुसुचे जन जाती के लोगों के लिए की जाती है फिर आपकी राजीब गांदी खाद्यान सुरक्षा मिसन गरीवी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाली परिवारों की को भूख से मुक्ति दिलाने एवं भोजन की सम्माजनक इस्थाई विवस्था कराने की दुरश्टी से राजीब गांदी खाद्यान सुरक्षा मिसन की स्थापना 20 अगस 1908 बे सिकी जारी है फिर आपकी कन्या विवाय स्ववाग वतियो जना के अंतर गरीवी रेका के नीचे जीवन यापन करने वाली अनुसूचित जाती की कन्याओं के विवाय के लिए 5000 लुपे की आर्थिक साहिता पिदान करने का प्रहांदन किया गया इसमें फिर आपका अंगलिये संत संत्र अभीदास इश्मिती फुरुसकार पिदेश में निवास रद अनुसूचित जाती बढ़की लोगों के विकास कल्याज तथा सामाजिक उद्ध्यान के उद्ध्य से काल करने वाली निजीर व्यक्तियों याथ एवं सामाजिक संस्थाओं को व्यक्ति के सेबा और एक संसा पट्टी का दी जाती है कि डॉक्तर अंबेड कर मंगल भावनों का भावनों की स्थापना राज सासंद वारां वित्तियवर्स दोजार चैसात में अनुसूचित जाती के लोगों के सामाजिक धार्मिक सांस्कितिक आयोजन हित्थू गेर अनुसूचित जन जाती कि त्रहें आपकी रानी दुर्गावती क्या है रानी दुर्गावती अनुसूचित जाती अनुसूचित जन जाती सौरजगार यह उजना यह उजना आपकी दो अपरेल दोजार तीन से सुरूं की गए यह यह उजना अपनी तरह की देश की पहली यह उजना है जिसमें समाज के ऐसे कमजोर वर्ग के इवा हित गिराहियों को मदद दी जाएगी जो विवेन सौरोजगार यह उजनाओं का सरिफ इसलिए लाब नहीं उठा पाते हैं कि मार्जिन मनी जमान कर पाने में आसमर्थ होते हैं राणी दुर्गावत्ती अनुसुचित जाती और अनुसुचित जन जाती सौरोजगार यह उजना के तहत अपने प्रात्मे क्लक्च में पंगाच हजार युगतियों को रोजगार उपलब्द कराया जाएगी ते यह था जन जाती है परिद्स से वाला यह था अपका मद्विदेश से समंधित पूरा योवी तत थे लेखनी आगे हम लोग बात करेंगी सांस्केतिक परिद्स के बारे में ने नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मद्विदेश के सामान ज्यान से समंधित अपने चेप्टर अभी तक 20 खतम हो चुके हैं 22 पर चेप्टर रखा आपका जन जाती परिद्स इसमें बात करने वाले हैं सांस्केतिक परिद्स के बारे में याद रखिए MP से संबंदित आपके जितने भी चैप्टर खतम होते जा रहे हैं वो सभी मद्ध्विदेश सामान ग्यान के नाप से जो आपकी प्रेले लिस्ट सूची है उसी में डाल देता हूं ठीर इसमें बात करेंगे हम लोग मद्ध्विदेश के लोग गायन, लोगनेत, लोगनाट के निवाड यहां के लोग गायन की बात करेंगे तो निवाडी लोग गीत, संत सिंगाजी गायन, निर्गुरिया गायन, नातफंती गायन, मसन्या गायन या काया खोज गायन, गरवा या करवी या फिर गलवन, ठाग गायन, कलगीत उर्रा, संजाग गीत यहां के लोग गायन लोगनित की बात करें तो गौर लोगनित, काठी नित, फिर फरिया नाच, मांडला नाच, आड़ा खड़ा नाच, डंडा नाच, ए निवार के लोगनित ने, लोगनट की बात करें निवार के, तो ए गम्मत और काठी, ठीक है, फिर अपना मालबा, क्या है मालबा मालबा के लोग गायन की बात करें हम लोग इसमें मालबी लोग गीत भर्थरी गायन वोपे गायन निर्गुडी भजन गायन सजा संजागीत गायन हीड गायन बरसाती बारता यह हैं मालबा के लोग गायन मालवा के लोग नित की बात करें हैं लोग तो मटकी नाच आडा खाडा राजवाडी नाच गरवा मुलता गुजराजी नाच और यहां के लोग नाच की बात करें तो माच राज की यह नाच भी है मद्धवदेश का ठीप पर आपका बंदेल खंड, यहांके लोग गायन की बात करें तो बंदेली लोग गीत, आला गायन, भोला गीत, बब्बुलिया फाग गायन, बैरायेटा गायन, देवारी गायन, जगदेव का पुवारा और यहांके लोग नित की बात करें तो राई नित, सेरा नित, कानडा नित, बदाई नित, धिमरिया नित, अखाना नित और नोटंकी, मूलता नोटंकी आपकी उत्तर प्देश की है, ठीक, फिर लोग नाट की बात करें बंदेल खंड में, तो स्वांग और रागनी, यह बात करते हैं बगेलखंड, तो आपके बगेलखंड में लोग गायन है, बगेली लोग गीत, बस देवा गायन, विरहा गायन, विदेशिया गायन, फाग गायन, और आपके लोग नाट है, लोग नित है, बंगेलखंड की विरहा, अथवा, अहिरयाई नित, राई नित, कहर भगेल खंड के लोग नटा इडान अब भगेल खंड करते हैं लोग गायन क्या करते हैं लोग गायन के बारे में यह लोग गायन हो गए आपके यह संब्ध्य छेत यह आदिवासी छेत जहां से संब्धी थे इनकी बारे में विशेश्टत और इसमें प्युक्त बाद्धेयंद तो सबसे फहले बात करते हैं कलगी तुर्णा यह आका नर्वन अब की दो अखाड़े होते हैं इसमें बातद्धेयंद होता है चंग, ठीक ठीक शिए व्हा आ हो फाग यह आपका निवाड से संब्धी थे , हुली के असर पर किष्ण एवम राध्ण पर कंदे थे इसमें बात द्धेयंद होता है डफ फिर आपका गर्वा यह निवाड से सम्मदी थे, इसकी तीन से लिए है, गर्वा, गर्वी, गल्वन, इसमें बाद्यांत सामेले ताल की थाप, मसन्या या कायखोच ये निवार का है, पूरुष परव मित्युगी थे, इसमें प्योग बाद्यांत है, जांग, मिदंग, एवं एकतारा, निर्गुडिया नार्दिय ये भी निवार्द का है निर्गुड ब्रण्ऑमा की उपासना एकतारा खंडता ना्थ पंती गाएन ये निवार्द का है नाथ जोगी प्रया गोरक कभीर अत्वा भर्थरी गाते है ठीक फिर भर्थरी ये मालबा का है नाद संपताय की लोग चिंकारव भरभर्थरी कथा गाते हैं चिंकारा इसका बात द्यानत है संजागी ए मालबा करें मूलता मालबा की किसोरियों का पारंपरिक गायन पित्त पक्ष के समय इसमें कोई बात द्यानत सामिल नहीं करें तेजाजी कथा गायन एव आपका मालबा करें विरोचित कारियों का बखाने समय हीड गायन एवी मालबा करें सेवन के महिने में गौवर्धन पूजा की समय हीरों के अवदान परव लोखा गायन ख्यान है यह थी है अंगे बात करते हैं हम लोग क्या करते हैं लावा अंक्राओ आपका बर्साती भारता यह आपका मालबा करें रित्तु कथा बर्सा रितु के समय किद्ध एवन पध दोनूमें लावन आपका ये लावा मालवा और निवाड का है निर्गुडी दासने गीते रेलो गीत ये आपका मुडिया सिंग माड़िप भिल से सम्बंदी थे यूबक यूखतियों का गीते चोकडिया फाग ये बुंदिल खंड का है आपका इसुरी की रचनाओं का गायन होली के उसर पर ग पर्सों भरसा रितू में गाय जाता है डोलक और नगडिया के साथ भूला गीत अब बंबुलिया लंटेरा गीत ये भी गुंदेल खंड का आपका वाची का परमपराप का मधुर गीत है नर्बदा इसनान जाते समय किया जाता है बिरा यता ये बुंदेल खंड का है कथा गायन से लिए देवारी गायन ये भी आपका बंदेल खंड का है दोहा गायन से लिए इसमें ढोलक नगाडा बांसुरी प्यूप के वेज़त जगदेव का फुवार ये भी बंदेल खंड का है भजन सेली का गायन होता है बस देवा गायन हर बोले गायन ये वगले खंड का क्ठाओं और गाथाओं का गयन शैवन कुमर की कथाओं का Granny से भimmudu एर प्धिर अपका वसदेवा गयन या हरवोले वगल खंड का है कथाओं और गयन का बल्याव माथाओं का गयन शैवन कुमर की कताओं से देखर thirds विरह गयन वगेल खंड का है這是 00. जवाब सली में गायन होता है सिंगार परफ विराय ग्रेत गीते चुटकी पैजर और सांगी इसमें बात दियन थे फाग गायन ये आपका बुंदेलखंड में भी और बगेलखंड दोनों जगए गायन नगाड़ों का नगाड़ों पर फाग नगाड़ा इसमें प्योग होता है गड़रिया कूटवार एवन तेली जाती के लोग इस गायन में विसेश दक्ष होते हैं कि फिर है आपका लोकनित है ये लोकनित हो गया अपकी अंचल हो गया आउसर हो गया और विसेश तद्धन के बारे में राई तो राई आपका पुंदेल खंडांचल में होना है कि प्रमुक लोकनित है इस बच्चे के जनम के समय मुन्नन या सगाई विवाया मनोती पूंण होने पर राई नित किया जाता है इसमें विसेश है इसके लिए मिदंग वाद्यन्त सौर एवं सिंगार दोनों मनुवित्तियों का समाविशन है इसमें नित की को वेड़नी कहा ज प्रमुक कलाकार श्रीप प्रकास यादो रामसाय पांडे है इसके जाए बधाई यह भी आपका बुंदिलखंड का है जनम विवाय ती तेवार मनोती पूंण होने पर बधाई लोकनित होता है इस्तरी प्रुश्दोनों इसमें नित करते हैं जवारा यह भी आपका शाधि विवाय नव दुरुगा के होता है जय वारा देखी लिया बधाई होगा आपका बुंदिलखंड साधी विवाय नव दुरुगा के अउसर पर हो गए कानन राव यह आपका बुंदिलखन में जनम विवाय के अउसरपन, धोवी समाद्वारा, पारिवारि, नित्य, इसमें सबसे पहले सरवस्ति एवं गजानन भगवान की गाथा गाई जाती है फ्रेस सहरा, यह भी आपका बुंदिलखन का ही लोगनित्त है, गडगोर पर श्रेवन मास में कजली तीज के अउसर पर होता है डांडिया से मिलता जुलता केष्ण लीला से संबन्दे थे, रासनित यह भी आपका बुंदिलखन, जन्वाक्ष्ट में के समर्पन लोगनित्त हुथा है, इस्तरी परक नित्त थे, कलस बुंदिलखन, संसकार परक है, नट जाती में पिछले थे रावला यह भुंदिलखन में संसकार परक है, जाती नित्त थे, बाबा नित्त बुंदिलखन का है, विभार विवाह के अउसर परक हुथा है, इस्तरी परक है, विद्या यह अहिर्याई यह भगेलखन का है, विवाह यह भगेलखन का है, विवाह यह दीपावली परक बारी जाती का कहरा नेत विसी स्लोक पर यह याद रखिए ठीक फिर आपका लोक नित में अंगला है दादर यह आपका बगेलखंड में का है खुशी के अउसर पर होता है कोल कोटबार कहार जाती का नित दे सुगा बगेलखंड का है खरीब की फसल पकने पर होता है कलसा बगेलखंड का बरात की आगवनी के समय होता है सिर्फ पर कलस रख कर नित करते हैं केमाली साजन सजनरी यह बगेलखंड में होता है विवाहर के अउसर पर सभाल जवाब से ल इस्त्री वेस में नित करते हैं, पुरसी इस्त्री वेस में नित करते हैं, मटकी ए मालवा का है, विविन आउसर पर होता है, पैरम में एक महिला नित करती है, जिसे जहिला करते हैं, आडा खडा रजवारी नित ए मालवा का है, किसी भी आउसर पर होता है, विवाह के आउसर पर मंडब के नीचे किया जाता है पतंग नाच ऐपकामालबा में गर्वा यह wishiennent का मालबा में न्यवद्दात्री की समय महला परहलोप के पालब्रकन नहिंट है अलयकोम के ckenरा यह मालबा में सगाई वी आफल्र परहलोप मांगलिक आपकों श्ट्री परख़नेत जाला फूलबाती फूलबाती ये भी मालबा का है गडगोर कजली गीत कजली तीज के अउसर पर लोगनेत किया जाता है इस्त्री पराग के टुटिया नक्टोरा ये मालबा का है विवाय के अउसर पर होता है इस्त्री पराग स्वांग नेत थे ठीक पिर आपका फूंदी ये मालबा का है धार्मिक सामाजी का उसर पर होता है किसोरियों का नित फूगडी या फर फूंदी खेलें गडगोर ये निवाड का है आपका गडगोर उस्साव पर होता है महलावयं पुरुष रनुवाई एवन दानी ये सूर्देव रत को सर पर रखकर नित करते हैं आड़ा खड़ा ये वी आपका निवाड का है जनम मोंडन विवाय के आउसर पर है इस्त्री परक नित लोग नित है काठी निवाड का है देव प्रभोधनी एकादसी से महासिवराती था मातपूजक नित पूरुष परक है डंडा निवाड का है चैद बैसाक में गड़गोर के आउसर पर होता है क्रिशक डंडा नाच करते हैं पूरुष परक नित है मांडला मांडलिया निवाड का है विवाय या तेवार के आ करम नप्रक नितन है एक फिफारिया या थे वार में होता है विवाय के उससरा पर हो गड़र जिकिया आवर को जन जाती लोक नितन पी धाक मैं डंडला 15 से कर्म करम देवता को रिजाने के लिए फिजय दस्मी से शुरूब कर वर्षा के आगमंतव होते हैं मंदला के वेगा और गुंडों का पिरमुक्र नेत्य बाद्यन्द मांदर है पर दसहरा या दद्रिया वेगा अदिवासियों के तेवहार दसहरा और दद्रिया करम सा सामजिक वि विवहार की कलात्मक और प्रेम संबंदों की भावना पिधान अभी विक्ति है ददरिया मंदला का प्रमुक्र नेत्य प्रेचटकोरा नेत्य कोरकु आदिवासि का नेत्य निवाड में पिछले थे रीनाति नेत्य वेगा तथा गौण इस्त्रियों द्वारां दीपावली और आदिवासियों का नेत्य थे चिट्खोरा दे के लिए लहंगी नित्य या कंजर बंजारों एवन सहरिया लोगों का नित्य परदोनी नित्य विवाए हाउसर पर वेगा आदिवासियों द्वारां बरात की आगवनी की समय किया जाता है बर्यदी नित्य ग्वाला और गुर्जय जातियों के द्वारां किया जाता है भगोरिया, संपूर भील छेते में मनाया जाने वाला भगोरिया होली का दहन से साथ दिन पूर प्यारम होता है जावुआ का भगोरिया पिसेस आकरसन का केंदर भगोरिया में तीन मुक्ष दिन होते हैं देथम दिन गुलालिया आठ दूसरा भागोरिया आठ भागोरा भी कहते हैं से दियोता की पूजा की जाती है इस समय तीसरे दिन मेला वीरान हो जाता है जिसे उजडिया कहा जाता है फिर आपका अंगला जन्जाति ये लोकनित है दुल-दुल घोरी दुल-दुल घोरी कि नेत्र भारिया बढम सेतमनेत्र भारिया लीवासियों का ये नित्र समुव्य जिसमें अनेख नित्र किये जाते हैं सेतमनित्र महलाओं करती है सरबबल जन्जाति दौरा सरेवेट्च जिसके मैं उनके देवतार निवास करते हैं कि चारों और चैट मास उड़ीमा को किया जाता है तो आपका वांसगीट या मूलता यह गाथा गायन है इसमें मौटे बांस के लगबग 1 मीटर लंबे व्वाद्यन्त को पज़ाय जाता है इसी करण इसे वांसकीत कहा जाता है तो या रावजाती के लोग गाते हैं से खमस्वांग कूरकु जन जाती का नित जिसे दीवाली के अउसर पर मेगनात इस्तम के पास किया जाता है अध्यान नित वेगा जन जाती द्वारा कश्छापा है और अध्य बियुद्भाद व्यार घृ़वोतello 5 मद भारत एवन पंदिल कंद में धोबी जन जाती के दारा किया जाता ह। कहरवा नित गौंड जन जाती द्वारा विवाय वं मरण संस्कार में किया जाने वाला इस नित हैं ठीक करो कहरवा जहाँ पिर हैं, आपके लोकनाट क्या हैं?" यह आपके लोकनाट लोकनाट होगा है, जिस छेत से संभंदी थें या जंग जाती है तो उसके बारे में होगा है, summit की बिसेश्ता है हो अखाड़ा यह आपका बुंदिल खंड में होता है विजय दिस्मी के अउसर पर सारीरी कर्तव व्यायम और सस्त संचालन की फरंपरा है बुंदिली स्वांग यह आपका बुंदिल खंड में फसल कटने साधी एवं जनुसव फरग्य एवं अभिनए दोनो होते हैं फिर नौटं की आपका बुंदिल खंड में होता है पिरमुक पात सूत्राधार होता है जिसे रंगा भी कहते हैं राई स्वांग बुंदिल खंड अभीनए तथा राइनेत दोनों आयोजेत होते हैं चाहुर यह बगेल खंड में हैं चाहुर कहा है लोगनट बगेल दीपाबली से गोपाष्टमी तक अहीर तेली कुमार जाती त्वारा मनाया जाता है पुरो सी इस्तरी की भून क्या निवाती है मनसुखा बगेलखंड यह राज का बगेली रूपांतर्ण है हिंगूला बगेलखंड मंचर इत सल नाट रूप है जिंदवा बहलोल बगेलखंड का है बसी के दिन विवाय के अउसर पर आयूजन महिला नाट थे लकडबागा बगेलखंड विवाय के बाद मनुद्स एवं पसू के हार्दिक युग काविन है रास बगेलखंड किष्ण लीला गबमत निवार नवरात्री होली गड़ और तीन अउसर पर उता है काठी निवार में देव प्रुवोधनी एकादसी से महासिब रात्ती था माच मालवा माच का जनमिस्थान उज्जेन माना जाता है कलाक कार सिध्धिस और सेंड है इसके ठी तरहे आपका खंग खंब स्वांग एक और कुजन जाती द्वारा नवरात्री से देव प्रुवोधनी एकादसी तक राबड की पुक पुत्त मेगनाद की पूजा की जाती इसमें फ्रेवावाई जावुवा के आसफास मुल्ता गुजरात में आरम होने से पूर्व गडपती मां अम्मा की पूजा की जाती हम कर्मा नित कर्वान लोक नाठ्थे आपका वेगा जन जाती से समन्दी दैसेरा से वर्षा रितु तक नित एबं गायन दोनों फंडवा अtECeye आपका खलाकार इसके खलाकार इंते जन बाई रुतु यह ज़्यू देवागरं थिक करें आपके मद्ध विदेस के चितकर ज़ेव कि यह द्यान चले होगा जहांसे समंद्ध और मुक्ष्क विसेश्त था है इसको आवसर मांडना ए मालवा निबाड भूमी अलंकर्ण के रूप में मांडना को विशेश रूप से दीपाबली के समय घर आगन में बनाया जाता है फिर दीवासा एक का मालवा चित से संबन दिते हर्याली अमावस्या पर बनाया जाता है चित्तावन ये मालवा का है, विवाय की समर घर की मुख दीबार पर बनाया जाने वाला भीती चित्ते है, सुरेती ये बुंदिलखंड का है, दीपाबली में लक्षमी पूजा की समय बनाया जाने वाला भीती चित्ते है, संजापुली ये संपून मत्विदेश में होता है, क बनाया जाने वाला भीति चित है मौर्ती यह भी बुंदिलखंड से संबंदी थे विवाय की समय मुख दरवाजी पूत्री पूत्री का भीति चित बनाया जाता है फिर आपका नोर्ता नौरत बुंदिलखंड नौरात्री में मिट्टी गेरू हल्दी से कुवारी कन्या बनाया जाते हैं मूर्डला मूर्मॉरला यह बुंदिलकंड फगेलखंड कैंद दीवारों को वेवयन रंग से मूर की हीति चित बनाये जाते हैं जिरोती निवाड हर्याली आमक आस्या में जिवोन चित बनाये जाता है पिर है जरोती यह आपका निवाड का है हर्याली आमा वस्या कुभीती चित बनाया जाते है थापा निवाड सेली सब्तिमी पर हाथ का थापा लगाया जाता है पगल्या आपका निवाड से समझ जेते पहले सिसु जनम पर सुब संदेश का रिखांकन किया जाता है फ़र एरत यह आपका निवाड से समझ जेते विवाए में कुल्देवी का भीती चित बनाकर पूजा की जाते है कंचाली भरना यह आपका निवाड का है विवाए के आउसरफ दूला दुलैन के मस्तफर कंचाली भरी होती है खोपडी पूजन यह आपका निवाड का है देव प्रुवोधनी ग्यारस को खोपडी पूजन किया जाता है कोहवर यह भी आपका बगिलखंड का है विवाएक अनुष्ठानिक भीती चित है छटी चित वगिलखंड सिसू जनम के छटवे दिन छटी माता का गेरू से भीती चित बनाया जाता है तिलंगा यह आपका बगिलखंड का है ओले में तिली के तेल को मिलाकर तिलंगा का भीती चित बनाया जाता है फिर नेरुगा नमे ये वगेलखंड का है बादो माय की नौमी को सुहागिन महिलाओं द्वारा पारम परी भीती चित बना कर पूजा कलती है इसकी ठील फिर है आपका मोर इला ये वगेलखंड का है गिली मिट्टी से मोरों की जोड़ी की आक्तियां बनाई जाते हैं अब बात करते हैं लोक सिल्फ कला के बारे है लोक सिल्फ कला के बारे हैं ठीक है ये लोक सिल्फ कला हुई चित हो गए आपके मुक बेसे स्ताइस के बारे में पितोरा भीती चित जावुआ का अनुष्ठानिक चित करम है इसे लिखने वाला लिखिंद्रा कहलाता है गोडों का चिंतांकन तथा काजल रानी की कथा पूरे चित में चितित रहती है फिर मु चीपपा सिल्फ कुछी मानावर बदनावर उज्जेन उज्जेन का चीपाल सिल्फ भहरूगड के नाप से विठ्ख्या थे इसके कलाकार इसमाइल सुलेमान गुडिया सिल्फ कला गुडिया सिल्फ कला गुडिया सिल्फ कला इसके कलाकार बातुबाई गुडिया सिल्फ कला मिट्टी सिल्फ जावुआ मंडला बैतूल में कास्ट सिल्फ या आपका कोर्कु जन्जाती द्वारा कोर्कु के मिट्ट तक इस्थम मंडो भीलों के दिवानया कास्ट कला कि सेष्ट नमूने हैं वास सिल्फ अप्वाला घाट, महेसुर की साड़ियां महेसुर, इसका सिरे रानी एहल्यवाई को जाता है, चंदेरी साड़ियां चंदेरी, खरात कला, सिवफो रीवा, बुधनी घाट, मुरेना, खरात को लकडी को सुडोल रूप दिया जाता है, कंगी कला, औजेन रतलाम महेसुर, लाग का काम करने वाली जाती को लखार कहते हैं, राजिन लखारा, लाग सिल्फ कार हैं, अब बात कर लेते हैं, कुछ मात्पून, मेले, जो मद्वदिशम पिरम के मेले हैं, उनके बारे में, ये मेले के नाम हो गए आपके, इस समया उदी हो गए, और इस्थान जहां होते हैं, बाबा गरीब नाथ, तो चैद माहे में, यानि कि मार्च अपरेल में होता है, अवंती पूर बड़ोरिया आगर में होता है, नागा जी, अग्याहन माहे में, अग्याहन या नवंबर दिसंबर में, और सा गाव मुरेना में होता है, बरमान, ये आपका पोस माय में मगय संकृणाती से 13 दिन तक चलता है जन्वरी में करेली तहसील नरशंगपूर में हुता है कुणडे-सोर फितीवस-षिवरात्री मगय संकृणाती वभस मन्चवी प सिर्मंदिर है या ठीकमगड में होता है तेजा जी भाद माय में अगस्त दिसंबर में भामावद गाउं गुना में होता है सिंगाजी कुवार माय में एक सप्ताय का एक मिला है अगस्त सेप्टंबर में फिपल्लिया गाउं खरगोन पश्मी निबाड में होता है जागे सुरी कमिला ये अकचेत माय में होता है चंदेरी गुना में सिंगस्त 12 वेलसों में एक बार होता है ओज्जन में हीरा भूमिया ये भादमाई में अलग-अलग कितियों में ग्वालियर गुना वा आसवास के गाउं में होता है काना बाबा सिवरात्री वा गुरुपूरिमा को सुडाल पूर होसंगाबाद में होता है ठीक है बढ़ोनी सिवरात्री वा गुरुपूरिमा पर बढ़ोनी दतिया में होता है महमितुझय बचंच-पंचमी और सिवरात्री को आपका रिवा में ठीक है सनकुगा एक कार्तिक पूरिमा से 15 दिन तक से ओडा दतिया में होता है राम जी बाबा कार्तिक माय का साथ दिवस्तिय में मेला है होसंगाबाद में होता है ठीक है आंगे है राम जी हो गए आपका एक कालू महराज कौन सा कालू महराज यह होता है आपका कालू जी महराज यह होता है पिपल्या खरगोन पस्ट मीने बार में ठीक है? अमर कंटक मिला, यह आपका होता है सिवरात्रीपन, अमर कंटक सेडोल में, जलबिहारी, अक्टूबर माहे में 10 दिवसीय मिला है, छतरपूर में होता है, कहा होता है जलबिहारी? चतरपुर में सोनागिरी चैत में एकम से पंचम तक सोनगिरी दतिया में होता है सार्दामा एवी मेहर सतना में होता है माग भोगरा आप सिवरात्री पर 15 दिन तक भोराथन सिवनी में होता है रामलीला माग माय में जनबरी परबरी में भांडे दतिया में होती है रावत्पुरा आपका लहार भिंड में होता है रतंगर दीबावली की दोच की दिन रतंगर दतिया में होता है चांदी देवी पितेक रविवार को होता है गोगरा गाउं सीधी में डनान भगवन पितेक रविवार को होता है उन्नाव दतिया में पीर बुदान ये आपका वाद माय में एक दिवसी है अगस्ट सेप्टम्बर में सावरा गाउं सिप्पूरी में होता है धमोनी उर्स बाबा मस्तान साहे वाली दरगाय का मिला है अपरेल माई में होता है पंदरे दिन तक धमोनी सागर में बाबा सहावुद्दीन ओलिया का अथम परवड़ी में होता है निमज में इंड़े अब कर बरमान मिला तिल आपका मकल संकनाती था दिवसी में लाघ नरसिंपूर अर्सभी में होता है दो मन्धा गन्धाता पूर्वी ने लबार में होता है रहत, फिर आपका कार्तिक का मिला काल्तिक का मिला आपका उजयन में हो ठीक है बल दाव naujji का मिला आपका पन्ना में हो फिर jeśli मantlyम happier 1000 ग्रिडी मिला आपका तला में हो सहीद मेला आपका सनावद में हो थैं। कालका मंदिर का मिला यह आपका धार में होता है सिद्धेश्वर मंदिर का मिला आपका सीवपुनी में होता है चामुंडा माता मिला देवास में और नावग्रय मिला आपका खरगोन में होता है ठीक है यह थे आपके फिर्मुक मिला अब बात करते हैं फिर्मुक के परव एब उत्सव यह प्रवत्सव हो गया यह छेत हो गया गडगौर आपका मालवा अंचल से संजावा मामूलिया बुंदेलकंड भाई दोच आपका संपूरम दिविदेश में रसनवा मंडला जिले में बेगा जनजाती द्वारा मेगनात एम लारू काज एक गौंड बहुल चित में हरेली यह रेटी मंडला एवा मालवा चित में मालवा में इसे हरया गोदा कहते हैं गंगा दसमी यह गंगा दस हेरा संपूरम दिविदेश गौवबर्धन पूजा आई जगे से छोटी दिपाल पिली भी कहते हैं गडला ये आपका संपूर बत्पतिस में सुगारा सुगारा ये बुंदिलकंड नेजा मालवा खंड हरेली मालवा येवं बुंदिलकंड दोनों में भगोरिया जाबुगा धार में भील जान जाती त्वारा रत्रवा ये आप संपूर ये ओर संपूर का मंडला छित में वेगा दीवाशी हों दौरा थिर कि आपके कुछ सांस्कितिक समारों कई बार पूंच लेते हैं डारेक्टिस से क्या पूंचते हैं कि कालिदा समारों कहां होता है तो आपको बता दिना है उज्जन खजराउनत समाऊ ने उस्ताद अलावदीन खा संगी समारो मेहर सत्ना एवं बिभिन सहरों में लेकिन मुक्ता है मेहर सत्ना में अमीर खा संगी समारो आपका इंदोर है धोर्पत समारो आपका भोपाल मद्पिदेश समारो दिल्ली याद रखिए इसको क्या रखना है मद्द्पिदेश समारो दिल्ली में होता है नाकी मद्द्पिदेश में ठीक है और और शाव सव यह आपका पहले टीकमगड में होता था क्योंकि अब निवाडी अलग हो गया तो अब इसमें निवाडी में आ गया यह जिल और शाव का निवाडी में आ गया तो निवाडी हो ठीक, पदमाकार समारो, इसागर में, सुवद्रा कुमारी चोहान, जबलपूर, माखलाल चतुरवेदी समारो, खंडबा, निवाड उत्सव, खंडबा खरवोन बड़मानी में, दुरलब वाद बिनोद, भोपाल, वालकिसन सर्मा नवीन समारो, साजाकूर, टेपा समारो, औ भोपाल, फिर है आपका लोकरंग होई गया, भोपाल, गजानन मादा मुक्तिवो समारो, पंड, भावबूती समारो, ग्वालियर, राज सेखर समारो, भोपाल, कुमार गंद्रव समारो, देवास, भोज समारो, धार, केसाव जैन्ती समारो, ओर्चा, गजरत महुसव, गु समारो, भेडा गार, जवल को, ठीक है, कला समारो, यह समारो मद्धिपदिश में लगवग, दो दसक से, फिती वस आउजित किया जाता है, इसमें सास्ती यह संगीत, सास्ती यह नित, रंगमन्च और चित कला, एवं काठ, काब पाठ, आदिकार कर, मद्धिपरप, मद्धि मद्धिश की स्थापना दिवस के उपलप्च में, एक नवंबर 1999 से, भोपाल में आजिजित किया जा रहा है, ठीक है, अब बात कर लेते हैं, मद्धिश की बोलियों के बारे में, यह बोलियां हो गए, यह जिली हो गए, और यह आपकी विसेशन के तथ हो गए, बुंदेल सेवनी चिदवाड़ा बालगाट, आदी में बोली जाती है, बुंदेल खंडी सोर सैनी अप भरंस जन्मी पश्चमी हिंदी की एक पिरमुक बोली है, जिसका नाम करना जार्ज गेर सन ने की आता, टी, नेवाडी, वो रहानपूर खंडवा, खरगोन तहार, देवास सन ने, इसे दच्छनी राजिस्थानी कहा है, दच्छित राजिस्थानी, ठीक, वगेल खंडी, आपका रीवा सतना सहेडोल उमरिया में बोली जाती है, वगेली बोली अर्द मागधी अप भरंस से जन्मी, पूर्वी हिंदी की एक महत्पून बोली है, मालवी, सेहोर नीम च्रतला मंदसोन साजापूर आगर च्छाववा उज्जन देवास इंदोर में बोली जाती है, भासा वेदोने मालवी को अप भरंस से निकली होने के कारण इसका मूल संस्कित को माना है, ठीक है, वेजबासा बेंडमोरेना गवालियर में, इसका जन्म सोर सेनी के अप भरं में बोली जाती है, भारत में से नाल्थ मुंडा भासा की सेनी में माना जाता है, भीली आपकी रतलाम धार जाबुगा खरवोन अरीराश्पर में बोली जाती है, भीली का पयोग सरवपितम 1835 में पादरी थॉमसन ने किया था, गॉंडी बैतूल छिदवाडा सिवनी बाला मंडडा दिंडोरी होसाँगाबाद में बोली जाती है, बात कर लेते हैं आदीवासी देवतार के बारे में, किसके के आदीवासी देवतार honesty बारे में, ठीक है, यह जन्जाती हो गए, यह देवता है, भील जन्जाती सीतलह अंबिका, पाथर, विराह, माता की पुजा, ठीए, वेगा जन जाती के देताओं की बात करें तो बूड़ा देव, धर्ती माता, घंस्याम, ठाकुर देव, नारायन देव, भाग देव, भीमसेन, पनिहारी, रातमाई, होलरा, नर्वदा माई, गोंड, नारायन देव, गराह मोल्ठर की दूला देव, भर्या नेन, होलराय, खेरमाता, सूरज देव, बादेश, अगर यहाँ लोहा सूर आपका भारिया, उडा देव, दूला देव, बर्वा नाग देव, ठीक है? यहाँ आपके भरिया, भारिया जन जाती के प्रमुक देवताँ तो यह था आपका सांस्कितिक परिदिस, 21 चैप्टर हो गए आप ना, आगे हम लोग बात करेंगे, चित्तकार एवं रगय कर्वी के बारे में, ठीक है? याद रखिए हेलो दोस्तों, तो हम लोग बात कर रहे थे मद्द्पिदेश सामान ग्यान के बारे में, तो इसमें अभी तक हम लोग 21 चैप्टर खतम कर चुकी, आपका लास्ट चैप्टर था, मद्द्पिदेश के परिपेक्च में हम लोग ने सांस्कितिक परिदिस के बारे में बात की थी इसमें बात करने वाल हैं चित्तकार इवं रंग कर्मी याद रखिए आपके जितने भी चेप्टर खतम होते जा रहे हैं मद्धिपदेश सामान ग्यान से संब्धित वो सभी मद्धिपदेश सामान ग्यान के नाम से फिलेलिष्ट सोची बनी हुई है उसी में डले हुए ह तो सबसे पहले बात करते हैं इसमें हम लोग चित्तकारों के बारे में तो पहले अपने डेडी देवला लीकर दत्ता ते दामुदर देवला लीकर इनके जनम की बात करें तो इनका जनम हुआ 1883 में धार जिली में मद्विदेश की धार जिली में विडवाल नामक गाउं में हुआ था मद्विदेश की चित्तकला की पित्त पुरुस माने जाते हैं चित्त सेली डेकूरियम लिष्टिक सेली हैं की सन 1978 में दिल्ली में ये देवंगत हुई ठीए फिर अपने आंगले है विष्णू चिंचाल करो इनका जनम हुआ 1917 में देवास जिले के आलोर गाहों में उन्होंने मुक्ताब विसे दिल लेंड ओप आर्ट फ्रोटेट से बनाई बच्चों के आरंभी अक्छर ग्यान के उद्देश से 400 विधी का अविस्कार किया 1960 में उन्होंने फ्राइडे ग्रोफ नामक कलाकारों का संगू भी बनाया था 1960 में अपने बनाये गए एक उत्केश्ट पुरोटेट फर इन्हें AIFACS के अंतरगत अंतराश्टिये वेनियल में पिथम पुरुसकार भी मिला था वर्ष 2000 में सं 2000 में हेदय घात के कारण का नेधन होगे अंगले हैं आपके नारायन स्रीधर बिंदे इनके जनम की बात करने तो 1910 में इंदोर में हुगा कस्मीज ररकार के विजिटर्स वीरो में पत्तकार के रूम में 1936 से 1949 तक कार किया हैं अंगले हैं अपने के सियद हैदर रजा नर्फ सिंगपुर जिले के वावरिया ग्राम में 1922 में इनका जनम हुगा इनके उलेखनी चित्रों में अटलसुन, अनन्थिता, विंदू, अंसुनी आवाज, मा, राजिस्थान, सफेद फूल, नांग, अंकुरन, इस्वंद, इत्यादिया इन्हें 1981 में भारत सरकार द्वारा, फदम स्री तथा मद्य सरकार द्वारा, 1996 में इन्हें कालीदा सम्वान भी दिया गया 1947 में रजा ने मुंबई में फ्रोग्रेसिव आइटेस्ट कुरुफ की इस्थापना भी की थी अंगले हैं आपके इनके चित इन्हें के बारे में बता रहा हूँ है इनके चित्रों में समर नमक चित फैरिसकला संग्राले में विलेच नमक चित ग्रोनोवल चित संग्राले में थ्रांस में और रूपंकर नमक चित ललितकला संग्राले भोपाल में संगेत है आपके हैं अंगले चितकार देव यानी किष्न, इनके जनम की बात करने हैं, देव यानी किष्न का जनम इंदोल सहर में हुआ था, 1946 में अंतराष्टी चित पर दर्शनी में पिथम इस्थान प्राप्त हुआ था इने, पिथम पुरुसकार भी प्राप्त हुआ, ठीथ, फिर हैं अंगले हैं आपके डीजी जोसी चितकार आपकी अंगले मद्विदेश के हैं डीजी जोसी देवोखिष्ण जैसंकर जोसी का जनब 1910 में खरगोन की निकट महेसुर में हुगा था फिर हैं आपके महमूद फिदा होसेन 17 सेप्टमबर 1915 को महराष्ट के पंदरपुर में इनका जनम हुआ इन्हों ने इंदोर कला विस्तवध्याले से ड्राइंग तथा पैंटिंग का डिप्लूमा प्राप्त किया इन्हों ने अपनी पिथम एकल चित पिदरसनी 1950 में आयो जित की भारा सरकाय द्वारा 1966 में उन्हें पदम सरी संबान दिया गया कव 1966 में 1973 में पदम भूसर्ण संबान दिया गया स्री होसेन गज गामिनी नामक चित सिंखला तथा इसी नाम से फिले निर्बाता की रूम में चर्चित भी रहे है ठीक है 96 साल की आयू में 9 जून 2011 को लंदन के एक अस्पदाल में निर्धन हो गया था ठीक है फिर हैं आपके आंगले अन्य चित कार है मतपदेश के कौन-कौन से इन में रमेश पटेरिया राजाराम डॉक्टर मंजूसा गांगोली अभजल जगदी स्वामीनाथन वसंत आगासे सुरेश चौदरी एस के जमीदार सैनिक जैन रोबिन डेविड जी के पंडित अमरतलाल बेगर मदन भटनागर यूसो सचिदा नांगदेव आदी एस सभी मतपदेश के चित कारते अब बात करते हैं रंग करमी के बारे में किसके रंग करमी तो पहले हैं आपके बाबा डीके इनका जनम की बात करने तो 1919 में नीमच में इनका जनम हुगा इन्होंने आकांड तंडो नाम मारचना से अपनी पिस्तु थी प्यारम की उन्होंने 1944 में इंदोर में नाट्य भारती की स्थापना की इस संस्ता के अंतगर लिटिल थेटर का गठन भी किया गया तो रहे हैं आपकी हबीब तनवर एक सेप्टमबर 1923 को रायपुर में इनका जनम हुगा एक सेप्टमबर 1923 को बर्स 2002 में पदम भीवूसन से सम्मानित किये गए हबीब तनवर साब बर्स 2007 में फ्रांस सरकार के पितिश्रिट पुरोषकार ओफिसर ओफिसर ओफ दी आर्ट्स एंड लेटर्स से भी नवाजे गए आपके हबीब तनवर साब 1925 में उन्होंने दिल्ली में हिंदुस्तानी थेटर की स्थाकना भी की थी किसने हबीब तनवर ने ठीक है आँगे बात करते हैं हम लोग 1982 में अंतराष्टिय नाट महस्ताव में फ्रेंज फर्ष्ट अबॉर्ड एननवारा भी दिया गया हबीब तनवर साब को हबीब तनवर साब ने तीस से अधिक लोगपुरिय नाट कों का रेजेशन भी किया है जिन में आगरा बाजार चरंदास चोर कम देव का सपना वसंतरितु का सपना साजापूर की सांतिवाई लाला सोहरत राय मुद्रा रक्षस आदी सामिल है आठ जून 2009 को हबीब तनवर साब का निर्धन हो गया मित्ती हो गई कब आठ जून 2009 को फिर आपके आते हैं नरहरी पटेल साब कौन नरहरी पटेल नरहरी पटेल साब का जनम 1934 में रतलाम के सैलाना में होगा उनके द्वारा जन नाट संग तथा यावनिक नामक दो संस्थाओं की स्थापना की दैनिक नई दुनिया में प्रिकासित अपने इस्थम में थोड़ी घनी की माध्यम से स्री फटेल ने मालवी को मुद्दित साहित की भासा बना दिया आपके अंगले हैं विभू कुमार इनके जनम की बात करें विभू कुमार की तो 13 मार्च 1942 को सागर में हुए इनके फिरमोख मंचर में बात करें तो तालों में बंद प्रिजादन्द भिक मंगे मुखोटी हत्या एक आकार की अभी मन्नी सड़क पर और वाकी इतिहास इनके नाटक हैं फिर हैं आपके सरत सार्मा सरत सर्मांजी का जनम हुआ 17 जनमरी 1956 को बीदी सामें आपने इन्होंने मुक्रूप से कर्ण, दुरियोधन, रावर्ड अगनीमित, गिलोड और विकासा राय की भूमी का इनवाई सरत सर्मा द्वारा निदेशित नाटकों में टेड इन्चूपर, देश दुरोई, आपरासंगिक, ठैंको में गिलोड, कोट मार्शल, कन्हया समझ, गया बच्चों का सपना आधी पिर मुक्यन के सरत सर्मा ने अपनी करम इस्तली ओजन में, जनवरी 1982 में, अभी नव रंग मंडल का गठन भी किया था, ठीक है, तो इसमें हम लोगों ने बात की है, आपके पिर मुक जो चितकार थे, और रंग करमी थे, आगे हम लोग बात करेंगे, साहित कारों के बारे में, मद्धिदे चितकार तो इसमें बात करेंगे, साहित कार के बारे में, याद रखे, आपके MP स्पेसल से समंदि के जितने भी टॉपिक खतम होते जा रहे हैं, वो सभी मद्धिदे पिर संवान घ्यान के नाम से, जो आपके पिले लिस्ट सुची है उसी में डाल देता हूँ तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं प्राचीन साहितकारों के बारे में तो इसमें आपका महां कभी कालिदास चंद गुद विक्रमादित के 9 रतनों में से एक उज्जैन निवासी तथा इन्हें भारत का सेक्स्वीयर भी कहा जाता है किने है कालीदास जी को रचनाओं की बात करें कालीदास की तो कालीदास की साथ पिरमुक रचना हैं दो महाखाब महाखाब्बों में सामेले रगुबंस और कुमार और कुमार संभौ तीन नाटक करंसा मालवि Keyamnitram, अभिज्यान सकुंतलों, विक्रम्वर्शियम, ठीक है इनके तीन नाटक है दो खण्ड है, रितु-संगार, और मेघदूत, मालवि-踝ागनी मित्रम उनकी फ़हली रचना थी कालिधास दुदारारा रचित कुमार संभा संस्कित का महा काभाय जिसमें सिफ पार्वति के विभाय एबं कुमार कार्थिकेन के जनम के साथ ही तारका सुर्फ वद की कता का भी बैडन है याद रखे कालिदास की सभी रचनायाप कंठस ते याद कर लीजे क्योंकि यह हर परिच्छा में एक नाइक बार पूँच लेती है जो इनका अभी ज्यान सकुंतलम है नाटक इसमें हस्तिनापुर की राजा दुसेन तेवं महरसी कंड की कंया सकुंतला की प्रैम कहानी कबर्ण किया गया है इसके अलावा चंडिका दंडक ज्योती विर्धावर्ण दुरुघट दुरुघट काब नलोर दय नव रतनमाला फुरुस वाण विलास रतनकोस मकरंद इस्ताव राक्षस काब रार शारकाब सेतुबंद लच्छमी स्ताव आदी भी उनके मत्मूर रचना है कालीदास की ठीक है प्रहें आपके कभी भर थरी और जैनी के राजा थे इनकी साधना स्थल चुनार उत्तरपिदेश में है और समाधी स्थल राजिस्थान के सरिस्का में है अलवर में इनकी राजनाओं की बात करें तो इनकी नीती दसक शतक सिंगार सतक और विराग सतक इनकी प्रमुक रचना है अन्या गरंतों की बात करें तो वाकथी वे महाकाब्तृपदी, महाभास दीविका, सब्धिधातू समीक्चा, मिर्मांसा सूत्वित्ती, वेदान्त सूत्वित्ती, सामिल, ठीक, भावभूती, अंगले कभी हैं आपके, भावभूती, कौन है, भावभूती, यह पदमपूर के निवासी थे, इनकी रचनाओं की बात कर महावीर चरित्तम उत्तर रामचरित भावूती नहीं लखिये, संस्कृत का पितम दुखांत नाटके, उनका वास्तविक नाम था स्रीकंट, कन्योज के सासर, यह सो वर्मन के दरवावी करवी रहे हैं, भावूती को भारतिय मिल्टन कहा जाता है, दारसनकों के बीच भाव बेक के नाम से पिसिद हैं, बार्वट, बार्वट कन्योज के सासक हर्सवर्धन के राच दरवावी कभी थे, समराथ हर्सवर्धन द्वाराओं ने वस्यवाडी कभी चक्वर्ती की उपादी से विविश्थित किया गया था किने बार्वट को, आगे बात करते हैं लोग, इटकी रचनाओं की है, तो हर्सचरित, कादंबरी, मुकुट पन्तडित, चंडी सतक, तथा पारवती पईड़ा हैं, हर्सचरित वाडवट के पित्थम रचना है, यह पित्थम हर्सवर्धन की जीवनी है, वाडवट को साहित के वनांचल का केसरी कहा जाता है, मद्यकाली साहित कार, आचार के सवनाथ के सवदास, इनका जनव हुआ, आचार के सवदास का 1555 में, ओर चा में, MP में आता है, इनने कठिन काब का फ्रेथ, MP में जो टीकमगड़ जिला था, इसमें, पहले टीकमगड़ जिले में आता था, लेकिन अब आपका निवाड़ी एक नया जिला बन गया, तो वहां ओर चाता है, ठीक, कठिन काब का फ्रेथ भी कहा जाता है, आचार के सवदास को, रचना है, रसिक फ्रिया, कभी प्रिया, दोनों मुक्तक काब हैं, विज्यांगीता, रतन वावनी, जहांगीर, जस्चंदिका, नक्सिक वर्डर, राम अल दिश्ठित थे, रितिकाल के पिवर्टक कहे जाती है, आचार के सवदास, इनकी मित्ति हुई 1660 में, फिर आते हैं आपके भूसर, कभी भूसर, जनम इनका 1613 में हुआ, इनकी रचना है सिभूसर, सिवाजी वावनी, 36 साल दसक, भूसर उल्लास, भूसर हजारा, भूसर का वास्तिविक नाग आग्यात, अर्था, तथा उपनाम उनका चटा संकर, भूसर को उनकी उपादी, जो इनकी चितकूर के राजा, रुद्ध देव सोलंकी न दी थी, सिवाव आमनी में, छत्रपती सिवाजी के सौर का ओजस्वी आख्यान है, इनकी मित्तिव की बात करें, तो 1715 में इड़की मित्ति हुई, किसकी बहुत अड़की, फिर आपके कभी पदमाकर, कभी पदमाकर के वारे में हम लोग बात करें, तो ये, पदमाकर भट का जनम 1753 में हुआ, आचार रामचंद सुकल के अनुसार, इनका जनम बांदा उस्तरपिदिस में हुआ था, जब पदमा भरण, जगत बिनोद, अली जाह, पिरकास, हिम्मद बहादुर, विरोधा वली, फिरताब सिंग, विरोधा वली, पिरोध पचासा, गंगा लेहरी, ठीक है, अली जाह, पिकास की रचना, गौालियर में महराजा, दौलत रावसिंधिया के यां, रहकन उनकी पिसंसा में की थी, उन्हेंने वालमी की रामाइड का भासा नुबात कर राम रसाइन की रचना की, असी वर्स की आयू में, सन 1833 में, कानपूर में, गंगा तटपर इन्होंने अपना सरी छोड़ा था, ठीक है, फिर हैं आपके आधुनिक, क्या है, आधुनिक साहितकार, आधुनिक साहितकार में अपना सबसे पहले हैं, पंडित माखनलाल चतुरवेदी, कौन से? माखनलाल चतुरवेदी, माखनलाल चतुरवेदी के बारे में आपको याद रखना है, कि इनका जनम, 4 अपरेल 1889 में, बावई, अब माखन नगर, जिला होसंगाबाद के बावई गाउं में हुआ था, फिरभा एवं करम्बीर के संपादक भी रहे हैं, आपके पंडित माखनलाल चतुरवेदी, प्रमुक काब्बों की बात करें, तो हिमक्रीटनी, हिमतरंगनी, माता, योक्चरण, मरणजवार, धुरुमवलर, इनकी प्रमुक काब्बे, निबंद संग्रे की बात करें, तो साहित देउता, अमीर इरादे गरीब इरादे, फाओ पाओ, तथा नाटक में किष्णा रजुन इयुद पिसिद रहें, अन्न रहचनाओ की बात करें, तो कला का अनुबाद, कहानी हो कहावत, सभी कहानिया, समय के पाओ, इस संस्मर था, चिंतक की लाचारी भास माधव मुक्ति बोद, इनका जनम हुए आपका गजानन माधव मुक्ति बोद का, 13 नवंबर 1917 को सिवपोर कला मध्यपिदिश में हुए, तार सब तक के पिथम पितिष्टित कभी थे गजानन माधव मुक्ति बोद, रचनाओ की बात करें के तो चांद का मोह टेड़ा कभी मित्या संग्रय था, एक साहित्तिक की डायरी निबंद संग्रय, नई कभीत्या का आत्म संग्रस भारत, इतिहास और संस्किती, कामायनी एक पुनर विचाल, भूरी-भूरी खागधूल, चंबल की छाती, काट का सपना, ब्रह्मा राक्चस विपात, ये सबी इनकी पार्मिक चित्रन इनकी कभीताओं की मूल विशेवस्तू थी, इनकी मित्य हुई एक सेप्टमबर 1964 को, फिर हैं आपके सुबद्रा कुमारी चोहान जी, कौन है? सुबद्रा कुमारी चोहान जी, तो इनका जनम 16 अगस्त 1904 में निहालपूर इलाबाद उत्तरपदेश में ह हुआ था, खंडवा निवासी ठाकुल अचमण सींग के साथ इनका विवाय हुआ, काब बसंगरे मुकोल, त्रिधारा जहांसी की रानी, इनके काब बसंगरे हैं, कहानियों की बात करें तो विखरे मोती, उनमादनी, सीधे साधी चित, बालकविता, सभा के खेल, विवेच जिनात्मक, गल्व विहार, इनकी बालकविता हैं, काब बसंगरे की बात करें, तो जलिया वाला बाग में बसंथ, मुकोल काब बसंगरे के लिए इनके सेक्स रिया पुरुसकार मिला है, इनकी मित्ती हुई बारे फरवरी 1948 को, किनकी सुफद्रा कुमारी चोहान साथ की, फ इनका जनम 8 शेप्टमबर 1897 को मद्वितेश के साजापूर में हुआ, फिरभाव और प्रताब का संपादने इनोंने किया, रचनाय इनकी और मिला महकाब, प्रेनार पर खंड काब था, कभीता संगरे में कुमकुम रस्मी रेका, आपलक क्वासी, विनोबा इस्तवन हम वि फाई जनम के विपलाओ गायन, अनल गायन और मित्ती हुई इनकी 29 अपरेल 1960 को, 29 अपरेल 1960 को इनकी मित्ती हुई, फिर हैं आपके पंडित हरी संकर फरसाई, इनके जनम की बात करें तो 22 अगस्त 1924 को मद्वितेश के होसंगाबाद जिले में कि जमानी गाउं में हुआ था हरी संकर फरसाई जी का जनम, वसुधा नामक साहितिक मासिक पतिका निकाली तथा पहरी के संपादक्ती थी, संपादक्भी कोंते हरी संकर फरसाई, उपन्यास की बात करें तो रानी नांगफली, नांगफनी की कहानी तटकी खोज, हरी संकर फरसाई जी की उपन्यास, यह भी कहानी संग्राइग की बात करें तो हसकते हैं रोते हैं जिसे उनके दिन फिररे आपके कहानी संग्राइब हर संग्राइग झाल हृ आगे हम बात करते हृ द्रंग निवन संग्रे वैशनाओं की फिल संग तिरिची से रेखाएं ठेठोडता हुआ गरतंत विकलांग सिध्धा का दौर सामाजी विसंगितियों के फिरार इनकी कभिताओं की मोल विशय बस्तू थी इनकी मित्ती हुई 10 अगस्त 1905 में फिर आते हैं आपकी सरज्योसी जी मई 1931 को जनम हुए इनका उजयन में इनकी रचनाओं की बात करें तो परिक्मा फिर किसी बहाने जीप पर सवार इल्लिया रहा करनारे वैट दूसरी सतय पिछले दिनों यथा संभाव सभी वेंग निबंद अंधों की अंधों काहती एक थ 1991 में सेप्टमबर 1991 में इनकी मित्ति वरी ठीक है फिर आगे बात करते हैं लोग मुल्ला रमुजी मुल्ला रमुजी इनके जनम की बात करें हैं लोग मुल्ला रमुजी के तो 21 माई 1896 को भोपाल में हुगा गुलाबी उर्दू सेली के जनम दाता हैं आपके मुल्ला रमुजी इनकी पिरमुक रचना है इंति खावे गुलाबी उर्दू मजमुगा गुलाबी उर्दू मकालाद गुलाबे उर्दू ख्वातीन, अंगूरा, शाधी, और अज्जात, लाठी और भ्यास, दीवाने मुल्ला रमजी, सिफा खाना, जिंदगी, गुलाभी उर्दू, गुलाभी साहरी, इतने का सन 1952 में निर्धन हो गया, ठीक है? कब हो गया? सन 1952 में इनका निर्धन हो गया, फिर आए आपके भवानी पर साथ मिस, 23 मार्च 1914 होसंगाबाद, टिगरिया गाओं में इनका जनम हुआ, रचनाओ की बात करें तो गीत फरोस, चकित हैं दुख, अंधेरी कभी ताएं, गाजी पंच सप्ती, बुनी हुई रस्ती दूसरा सब्त दसक, सब्तक, पाओं एवं पंक, कमल के फूल, पहेली, खुसबू के सिलाले, तूस की आग, इनकी पिरमुक रचनाएं, इनकी मित्ती हुई 1985 में फिर आप क्या आते हैं, डॉक्टर सिव मंगल सुमन, डॉक्टर सिव मंगल सुमन का जनम, उत्तर पेदेश में उन्नाव जिली के ग्राम, जगरपूर में 14 अगस्त 1915 गुगा, डॉक्टर सुमन ने अपना अध्याव किये, जीवन वर्स 1942 में, विक्टोरिया कॉलेज ग्व सेजन, विश्वास बढ़ता गया, पर आख नहीं भरी, विंद हिमाले, मिट्टी की वाराद, बाडी की विथा, कटे अंगूठीक सी बंदन वारे, इनकी पिर्पोंक काब संग रहे, इनकी मित्य हुई संद 2002 में, ठीक है, तो रहे हैं आपके आचार, कौन है, आचार, नंद, दुलार, दुलारे वाचफेई, इनका आचार, नंद, दुलारे वाचफेई, जैजी का जनम, उत्तर पिदेश में, उन्नाव जले के ग्राम, मागरापुर, में, चार, शेप्टमबर 1906 को हुआ, वाचफेई जी, की पहली का रचना है, जैसंकर पि बंद, हिंदी साहित का आधुनिक साहित, सेजन और समीक्षा, इनकी प्रमोक रचनाए हैं, इन्होंने हिंदी साहित की समीक्षा की, आंगे बात करते हैं हम लोग, मद्विदेश के लोक साहितकारों के बारे में, बात कर लेते हैं हम लोग, मद्विदेश के लोक साहितकार, संत सिंगा जी इनका जलनम हुए था ततकालीन वड़वानी स्टेट के ग्राम खजूरी में संबत 1574 में इनकी रचनाओं की बात करें तो कबीर दास जी के संकालीन संत सिंगा जी कबीर की भाती साखियां गाते थे निवाडी बोले में सात वाद 12 मासी 15 तिती दोसबोद सरद आदी रचनाएं अनहन का नाद पुस्तक में उनकी 800 रचनाएं संकलित हैं उनका एकमात प्रमाडित गरंथ परचरी है जिसे उनके सिस सिक खेमदास ने संकलित किया था फिर आपके जगनेक कलिंजर नरेश परमाल देव के दरवारी कभी जगनेक ना सरिक कभी थे बलकि यह उद्ध्याव भी थे ठीक है कभी और यह उद्धा दोनों थे यह जगनेक रचना है इनकी परमाल रासो और आलाखंड आलाखंड विस्त का सबसे लंबी लोग गाता है आलाखंड का समद्ध महोवा राजवन से था पूंच लेता है आलाखंड का कौन है लेका जगनेक टीग है इसुरी जनम हुआ इनका संबद 1898 में मैडिकी गाउं महुरानी पुर है फाग का अविस्कार रचनाओ की बात करें तो इसुरी की फाग है इसुरी की फाग है इसुरी फिकास गौरी संकर दुवेदी द्वारा इसुरी सतसई लोकन सिंग नांगराद द्वारा फ्रेमी का रजव फिर आते हैं आपके घाग इनका जनम संबद 1753 के लगवग कन्य प्रिका अजन मोग यानिकट के गाउं में उत है था आगहने खिर्सी को सर्वुत्तम व्यापार्गोसित कियゃ इन्हे किर्सी पंडित भी पूछाएए किसी पंडित किसे कहते हिं घाग को फिरकासिक गरंध कि बात करें घाग और भंदरी पिर राम नरेश तिरपाटी द्वारों आचार राम चंद ने घाक को कभी ना कहकर सुक्तिकार कहा इनकी सुक्तियां किसानों के लिए किर्सी मार्ग दरसन का कारेश करती है अब आपकी अनसाहितकार है और उनकी रचना है तो दंडी इनकी दसकुमार रचन चरित है भारवी क किरा तूर्जनियम विहार विहारी सत्सई बाबु कृष्णानंद गुपता इसुरी की फागें पंडित गोरी संकर दुवेदी इसुरी पिकास लोकेंद सिंगनागर इसुरी सत्सई विर्जेश रस साग नेड़े सत्मत स्वरोव दास रस रतनागर रेवा राम बापु र बापु के अंजाम मैं स्वामी सत्थ भक्त कुरान की जहां किये राय बहादुर ही रालाल मद्पदेश का इतिहास फिर है आपका जहूर बक्स चंदहार क्या है चंदहार 500 महलाओं की जीवने तो यह थे आपके साहतकार मद्पदेश के जो भी साहतकार थे प्रमुक उनके बारे में बात की आगे हम लोग बात करेंगे संगीतकारों के बारे में ठीक है मद्पदेश के परिपेक्च में संगीतकारों को देखेंगे हम लोग नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे हैं मद्वदेश सामान ज्यान के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग 23 चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं 23 बाचेप्टर था आपका साहित कारों के बारे में इसमें बात करने वाले हम लोग संगीत कार मद्वदेश के जो लोग बात करेंगे याद रखिए मद्विदेश सामान ग्यान से संबंदित आपके जितने भी चैप्टल कताम होते जा रहे हैं सभी वो सभी आपके मद्विदेश सामान ग्यान के नाम से जवाब की पिले लिष्ट सूचिए उसी में डाल दिता हूं संगीतकार तो सबसे महत्पूने आपके तांसेन संगीत संगीतकार में कौन है तांसेन तांसेन जी का जनम 1526 में बेहट ग्वालियर में हुआ तांसेन का संभण का जनम का हुआ 1526 में बेहट ग्वालियर में तांसेन का मकवरा कहा है ग्वालियर में यह बहुत बार पूछा जा चुका है तांसेन का मकवरा का है वालियर में तांसेन का मूल नाम क्या था रामतनु पांडे तन्ना पांडे टीकर तांसेन जी के पिता का नाम था मकरंद पांडे इनके संगीत गुरु है स्वामी हरीद्यास बिरंदावन के राजा सरे की बात करें तो दौलत खां सेशा सूरी कपत, रीवा के राजा रामचन, मुगल समराट अकवर की नवरतनों में से एक थे तांसन तो दौर्पद गाएन दीपक राग मेग मलहार और राग मलहार थी इसके अतरिक ते दर्वारी, कनहडा, मिया की मलहार, मिया की टोड़ी, मिया की सारंग अविस्कार की बात करने तो रवाप एवं बीड़ाबादन्थ वाध्यन्थ धोफद धमार की रचना तांसेन सम्मार की बात करने तो 1980 से हिंदुस्तानी संगीत के लिए तांसेन सम्मारों आपका पितीवस ग्वालियर में आईज़ित किया जाता है रिवा के महराज रामचंद ने अकवर को उपहार स्वरूप दे दिया था अकवर ने तांसेन को पूर्ण सम्मार दे कर अपने नवरतनों में से एक थे सामिल किया था में राग दर्बारी कनःडा मैं भी तानसायण की को उस्तादी थी अकमार हिस राक को मिया का राग अर्था तानसायण का राग कहते थे तानसायण जी की मित्यव 1585 दिल्ली में हुई ठिपर है आपके उस्ताद अलाओदीन खां सरोद वादर इनके जनम की बात करनें तो 1881 में ग्राम सेवपोर तिप्पुरा बदमार बंगला देश में हुई थी सनतान की बात करने तो इनके सनतान अलियध Kenneth पुत्त सरुदबादक अत्तपुर्ण पुत्री थी सिस्ट की बात करें तो पंडित रवी संकर भारत के सितारवादक और पंडित पन्नालाल घोशते इनके गुरू की बात करें तो हाबुदत विवेकानन्द की भाई थे उस्ताद वजीर खाँ, उस्ताद अली अहमद खाँ, नीलु गोपाल से सहनाई वादन सीखा इनोंने तो राजा सरय की बात करें तो रीवा महराज दृजनास सींग के आमंतन पर मेहर आए संगी साधना मेहर में की इनोंने अविस्कार की बात करें तो सुरसितार, चंद सारंग, नल तरंग, इनके पिलमुक अविस्कार है विसेश की पिथम विसियुद के दौरान, अनात हुए बच्चों को संगी सिख्छा देकर मेहर बैंड की स्थापना की उपादियों की बात करें तो भारत गौरब, अक्ताब एहिन, संगीत अचार, संगीत नायक इनके उपादिया हैं सम्मान की बात करें तो पदम भूसर, पदम भी भूसर इन्हें बाबा के नाम से संबोद तिन किया जाता है बाबा के नाम से वुकारते हैं लोग उन्होंने अनेक रागों की रचना की जिरमें मदन मंजरी हैमंद वियान माज खमाज आ दिये इनकी मित्ती हुई 1972 में मेहर सतना में ठीक है फिर है आपके उस्ताज उस्ताद हाबिज अली खां सरोध बादर इनके जनम की बात करें उस्ताज जी के तो 1888 में ग्वालियर में इनके संगीत गुरू थे उस्ताद वजीर अली खां रामपुर चुकालाल दिंदावन गनेसिलाल गनपत राय सिन ठूमरी सीखी थी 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 इनका संगीत अभिजात पूर्टा उनके संगीत गायन में दोपत ख याल ठूमरी का मेल होता था राजसी की बात करें तो ग्वालियर के महराज मादाव राव संधिया इवं जीवार जीव जीवाजी राव सिन्धिया पुत्धी बात करें तो अमजद अलि skipping ऑ मं पादिक वात करें तो अंब ताव ये सांगीत रत्नाकार इनकी पादियाएं, इनहें संभान की बात करें तो संभान पदंभुजम, 1960 में संगी नाटक अकादमी का सर्वुच्य, पुरुसकार भी मिलाया है, ? अ पर बिदिन सांगीत उसमिती Newton के पुत्त ने इनके जनम की बात करें हम लोग पंडिक जी गे तो 1883 में कब 1863 में सोरी 1863 में ग्वालिय मराथा ब्रह्मर परिवार में हुआ था इनका जनम पेता का नाम था विश्नु सास्क्री जिवाजी राओ के आग्रय पर ग्वालियर आये थे संगीत गुरु की बात करें तो वाल किश भुवा उस्ताद निसार हुसेन देवजी भुवा टप्पा सेली टप्पा ख्याल सेली तथा यमन राग में विशेश पारंगत हैं ते संगीत सित्स की बात करें तो पंडित कृष्ण राओ पुत्थ भावु साहिब जोसी कासीनात मूले राजविया पूंचवाले थे पंडित शंकर गंदर्व संगीत महाबिद्य लेकी स्तापन की ओंडित संकर राओ जी का नेदन हो गया मित्ती उई उनकी 1970 में जनम हुआ था ठारे 163 में मित्ती हुई 1970 में फिर हें आपके पंडित के पंडित किष्ण किष्ण राओ संकर पंडित किष्ण राओ संकर इनके जनम की बात करने तो पंडित जी का जनम हुआ पंडित किष्ण राओ का 26 जुलाई 1893 में ग्वालिर में इनके पिता का नाम था पंडित संकर राओ संगीत गुरू की बात करें तो पंडे संकर राओ इनके पिता ही थे इनके संगीत गुरू उस्ताद निसार हुसेन खावी थे 20 बर्स की आयू में मत्वरा में गायन पिस्तुती की थी इन्होंने रचनाओ की बात करें किष्ण राओ की तो संगीत सरगंपसार, संगीत प्रवेश, संगीत अला, संचारी, तबला बादन सिक्चा, सितार जलतरन वादन सिक्चा, हर्मोनियम बादन सिक्चा आदी विसे इसकी बात करें तो ख्याली गाय की पर आसाधरन अधिकार दूरदर्शन बार रेडियो पर अनेक संगीती पिस्तुत की गए ठीट है गायन रेकॉर्ड बार रेडियो पर उन्होंने संगी पिस्तुती दी गायन रेकॉर्ड को कोलंबिया रेकॉर्डिंग कंपनी ने किया था आंगे बात करते हैं जीवाजी राव सिंदिया निम्मादाव संगीत महविध्यालाय का सुपर वाईजर बनाये ने उफादियों की बात करें तो किष्ण राव जी की उफादियां थी गायक सिरोमणी सरदार पटेल द्वारा, संगीत मार्तंड, संगीत रतलांकर लंका वालिया द्वारा, संगीत सिरोमणी मुलतान संगीत द्वारा, ताल सम्माट, सम्राट, पटियाला गराना द्वारा, संग सब्सक्राइब के संक्राचाथ डॉक्टर और मियुजिक गायन विर्षारत सम्मान खेरागण बिस विद्याले द्वारां दी गए इन्हें 1973 में पदम भूसन और राष्टपती फुरुस्कार भी मिलाए नहीं सन 1907 में किष्ण राव ने अपने जीवन का पिथम कारक्रम पिस ikum 1823 में होगी किष्ण राव जी फिर हैंं आपके राजविय पूछ वाले उ कि राजविय आया के बजनम की बात करें तो बारा एगस्त 1880 में 21.2 में भॉआलियर में में भॉब वास्तवीक नाम की बएदक बाल किष्ण आनंध राव आप टेकर कर इनका बास्तवीक ना jurisd बावन बुआ दोपत सीखा नोने सी, पिता आनंद राव सिस्तितार सीखा, विश्णुगनारायन भातखंडे बंबई स्वयलिपी सीखी नोने, रचनाओ की बात करने तो तान संगीत पासना, ठूमरी, तरगनी, दोपत, धमार गाय की, बातखंडे की किरमिक पुस्तक मालिका के लिए अतक प्रयास किया नोने, ख्याल ठूमरी टपे, टपे में बिसिट निर्पूरता प्राप्त की बातखंडे की चन साल संगीत विद्ध्यारतियों को सोलिपी कपिशी चन की दिया, राजा भीया के अस्वासन पर भाध खंडे ने, तस जन परी उननी सो ठारे को, बरत्मार मादाव संगीत महबिध्याले, गौालियर की स्ताफना की, मादाव संगीत विद्ध्याले के अध्याबग बगपराचार रहे, गौालियर की पारंपरी गायन सेली के पिड़ेता भी रहे, उपादियों की बात करने तो संगीत रचना का, संगीत आचार सर्वलोग गाय, राष्टपती पदक भी ने मिला, मित्तिवी इनकी वी एक बात करने तो 1913 मिन का जनम हुआ, संगीत सिक्षा पिता साहमीर खां इंदोर गहराना, अमान अली खां, बिंडी बाजार गहराना, मुंबई, से ने संगीत सिक्षा मिली, संगीत विश्रिश्टिता की बात करने तो अध्यूफत का अभिजात ग्यान थाने, ख्याल का अलंक विजीटिंग, प्रोफेसर के रूम में अमेरिका वेटिन की यात्रा भी किये इन्होंने, उस्ताद अमीर खांने, फिल्मों की बात करने तो विजी बावरा, जनक जनक पाइल बाजी, गूंजूठी सहनाई में संगीत दिया इन्होंने, संबान की बात करने तो पदम भूस इनकी समिति में इन दौर में उस्ताद अलाद्दिन खां अकादमी मिहर सतना की सहयोग से पितिवर्स अमीर खासमारों का अईलिन किया जाता है, उनकी मित्तिव 1974 में हुई, फिर हैं आपके कुमार गंधर्व, कौन हैं? कुमार गंधर्व, कुमार गंधर्व का जनम 8 अपर भावी ग्राम बेलगाओं करना टकी, तपेदिक के कारण स्वास्त लाभेतु देवासाई, इनका पूरा नाम की बात करें तो सिवपुत सिधर्मय कौम कली थे, इनके गुरू फिरोफिसर भी यार देवधर थे, अन्जनीवाई मातो कर भी थी इनके, संगीत रचनाओ की ब पूरा टकी, क्रांतीकारी संगीतकार इनके उपनाम है, मातमा गंदी की जीवन को दर्साने को संगीत पर धौनी में प्रोकर गंदी मलहार पिस्तुत किया इनोंने, संभान की बात करें तो इनके, कुमार गंदर्प को बदम पुद्पिवुसन बिला, संगीत अकादमी संभ संभान भी मला, कालिदा संभान भी इन्हें दिया गया है, उन्होंने अनेक रागों का सेजन किया है, जिनमें आपके अही मोहिनी, मालवती सहली, तोडी, लंगन गंदार, निंदी यारी, भावमत भहरो, गांदी राग पिर्मोक हैं, इनकी मित्तियों की बात करें तो वार राजा चक्धर सींग, राजा चक्धर सींग का जनम 1905 में हुगा, इनकी उपादी है संगीत समराथ, रायगर रियासत के कथक घरानी से संबंदित थे आपके चक्धर सींग, इनके गुरू की बात करें तो लाला नरायन सींग, मुहुकदेव सींग, लच्मन सींग, एड़ रिमुक गुरू है, रचनाओ की बात करें, राक रतन मंजूसा, राक रागनी का वंस व्यक्ष, ताल तोई निदी, नरतन सर्वस्य, निद्द सम्मंदी, अलकापुर माया मुचक, रतन मंजूसा संस्कित, काब कानन ब्रिज, जोस करहत, निगाहें फरहत उर्दू में, सिस्स की बात करें, पंडित कार्तिक राम, जैवाल महराज, पंडित सुकदेव, पहराज, सीता राम महराज कार्तिक कल्यान, निद्द जूरी, इनके सिस्स होते, इनके समय में गडिस पूजा उत्सव, रायगर में कलाकार इकतित होते थे, वर्तमान में रायगर में पर चक्कधर समारोवे आज ये किया जाता है इनकी मित्ती 1947 में हो गई थी ठीक है अगले हैं आपके पंडित कार्टिक राम पंडित कार्टिक राम का जनम 1910 में भवर्मान बिलासपुर में हुए था गम्मत के सेष्ट कलाकार रायगड घरानरी के थी गुरू की बात करें तो लखनलाल, पंडित चैलाल, लच्छन माराज, सुन्दर फिसाल, संभू माराज, राजा चकधर सिंग थे पंडित कार्टिक राम के वकल्यांड दास की जोड़ी में देश में ख्याती अजिक की पादीब की बात करें तो नित सम्राठ हैंगी सम्मान सिकर सम्मान मद्विदिस में और संगीत नाटक का कादमी सम्मान में लाए है हरस पर गुलाज बिचा कर जब आप गजपन नित कराते थे तो उस पर हाथी कचित बन जाता था वे बिच्छे हुए बतासों पंदित करते तो बतासे टूपते नहीं थे पंदित कारतिक राम का किमिति वी 1992 ठीक है अंगले इनसे सम्मान दित जो आपके संगीत कारते इनसे सम्मान दित कुछ मात्पूंव बिंदू है ठीक है उन्हें भी देख लेते हैं लोग कालीदास द्वारां रचित कुमार संभव संस्क्रित का महाकाब है जिसमें सिप पार्वती के बिवाय एवं कुमार कारती के अन के जनम के साथी तारका सोर वद की कथा का भी वर्डन किया गया है ठीक कुमार संभव में किसके द्वारा लिखा गया है काली दास द्वारा मद्पिदेश के भर थरी सतक काब के अगदूत रहे सत काय उनकी पिसिद रचना है नीती सतक, सिंगार सतक, विराग्ज सतक नामक उनकी पिरमुक रचना है केसव दास इंदिजीत के दरबार में एक वैस्या राम पिरमीन पर आस्थ हो गए थे इन्होंने राम पिरमीन की पेड़ा से ही रसिक पिरिया नामक गरंथ लिखा थे मद्पिदेश की इंदी भासा में लिखने वाले प्रमुक बाल साहितकार के रूम में जहूर वक्स का नाम उलेकित थे ग्वालियर के महराजा दौलत राव सिंदिया के दरबार में रहते हुए महकवी पदमाकर में अली जाहे पिरकास गरंथ की रचना की जबकि पिताब सींग बद जगत सींग कीहां पिताब सींग दुरू दावली बद जगत बिनोद नामक गरंथों की रचना की हरी संकर परसाई ने जबलपूर में वस्द्वा नामक साहितिक पत्तिका का पिकासन किया था जबकि कल्पना मासिक पत्तिका भवानी परसाथ मिस्सने तथा पिरभा का संपादन माखल लाल चेतुरू बेदी ने किया था जहाँसी की रानी नमक पिसिदी कभिता की रचना का आपकी स्वद्रा कमारी चोहन जी हैं जने शेक्स रिया पुरुसकार से दो बार सम्मानित किया गया लोग कभी जगनिक ने आलाखंड की रजना की आलाखंड का संबन्द आपका महोबा के राजवन से इसमें दो पिसेद बीरों आला उदल का चरित वाइडित किया गया है पहली बार 1665 में फरुकाबाद की बंदोबस्त अधिकारी चार्ल्स एलियट ने आलाखंड की 23 खंडों की पांडूलिपी तेयार कुरवाई जबकि वैसेंट स्मित ने बुंदेलखंड में सकाब का संगरा किया था लोग कभी इसुरी वुंदेलखंड की गोरब को बढ़ाने वाले कभी थे इसुरी द्वारा रचित फागों ने वुंदेली लोग साहित को सम्रद्धा पिदान किये मद्विदेश के लोग कभी घाग मुगल बात्साय अकवर की समकालिं थे घाग को चौदरी उक्की उपादी वी समराट अकवर द्वारा तिदान की गई थी कुमार गंदर्व ने सास्तिय संगीत में अनोका प्यूप किया इनका बहु चर्चित रागे गांधी राग जबकि इनकी पोस्तक का नाम है अनूपराग त्विदेश के विद्वान कामता प्रिसाद गुरू को हिंदी भासा में पहला वा पूर एवं मान ब्याकरन रचने क रचने वाला माना जाता है किसने है कामता प्रिसाद गुरू को मद्विदेश में ब्रिज भासा के मुक छित उत्तर पूरी मद्विदेश है इस छित में मुक साब के मुरेना ग्वालियर बिजभासी जिले हैं ठीक है मद्विदेश के रिवा सतनाव मरिया सीधी साडोल जिले में वगेल खंडी भासा बोली जाती है जबकि बालागाट जिला में बुंदेल खंडी भासा चित के अंतरगत आता है मत्पिदेश की कोर को जन जाती बहूल जिले वैतूर वसंगाबाद, छिदवाड़ा वखरवोन में मुख था कोर को बोली जाती है मत्पिदेश के गायकों में तांसें ग्वालियर, उस्ताज हापिज अलीखां ग्वालियर, लत्ता बंगिसकर इंदौर का जनम मत्पिदेश में ही हुआ, जबकि उस्ताद अलाउद्दीन खाका, जनम मत्पिदेश से बाहर वंगलादिश के जिला तिप्पुरा के सेवफुर गाउं में हुआ था, अमजद अलीखां सरोद बादन के लिए विसित है मत्पिदेश की राधानी भोपाल, रविन्द भवन, 4000 दसकों की छमताबाला सवागर है, जो भारत की सरफसेष्ट सवागरों में से एक है, यह अने एक सांसकितिक कारिप्रमों का आयलन होता है जग्दीश स्वामी नाथन, मद्पिदेश की वो, कृष्ट चितकार है, वन्सी कोल, नरहरी पटेल, निसामिस, दिसके ख्याती फ्यार्प्त रंकरवी है 1770 में, 1770 की आस्पा, रिवा नरेस विस्वनास सिंगले, रामक थापन, आधारित आनंद रगू नंदन, नमक नाटक लिखा, भारतेंदू ने इसे हिंदी का पहला नाटक मनाए अमेता सेरगिल, फिलोसिप ललित कला के लिए दी जाती है, इसकी रासी पितिमास एक हजार रुपे है, तथा आधी एक बर्स है मतपेदे सासंद वारा संगीत के चित में दी जाने वाली, फिलोसिप है आपका उस्ताद अलावदीन खा, फिलोसिप इसकी भी रासी एक हजार रुपे बावदी एक बर्स है, चक्धर सिक्षविती रूपंकर कला के रूम छित में दी जाती है, एक बर्स तक दी जाने वाली इस सिक्षविती की रासी एक हजार रुपे है मद्विदेश के पिसिद्ध चित्तकार में मगबूल फिदावसन, नारायन सी धर्विंदे, राजा राम, सियद हैदर राजा, डॉक्टर मंजुसा, गांगोली, देवयानी किष्ण सामिल थे पुरोस्कार इवं सम्मान, मद्विदेश के परीपेक्च में, पुरोस्कार भी देखंगे और सम्मान भी चलिए हम लोग बात कर रहे थे, मद्विदेश सामानने ग्यान के बारे में, तो इसमें हम लोग पचौवीच चैप्टर अभी तक देख चुके हैं 24 वा चेप्टर था आपका मद्पिदेश के प्रमोक संगीत कार इसमें देखने वाले हम लोग मद्पिदेश के पुरुसकार एवं सम्मान याद रखिए आपके जो भी 2019 का करेंट अपियस है पूरा 2018 नवंबर दिसंबर से लगा कर 2019 का कम्पिलीट पूरा एक वीडियो में आपका डाल दिया है ठीक है जिसमें 2019 का पूरा करेंट अपियस आपका समलित है तो याद रखिए वहां से अपडेट होते रहिएगा जो तांसें सम्मान 2018-19 का मिला हुए है उसमें दिये गए है वहां से पड़ लीना इसमें हम लोग इनके वारे में सुरू में किसे मिला है एक किस शेत में मिलता है इस तरह से देखेंगे तो सबसे पहले हमारा तांसें सम्मान कौन सा? तांसें सम्मान तांसें सम्मान की स्थापना 1980 में इसकी स्थापना कभूई 1980 में संगी चित के तीन विद्वान किष्ण राव पंडित हीरा भाई पढ़ोत कर बिस्मेल्लाइख खान को दिया गया था पहली बार तीन लोगों को दिया गया था 2015 सूले में एल के पंडित तहना 2017 में पखावज वादक पंडित दालचंद को दिया गया था ठीक है और अठारा उन्नीस का जो हमने करेंटी प्यास दीखाए उसमें दीखाए ठीक है वहां से देखती रहे ना प्रे कालिदा सम्मान यह आपका उन्नीस वस्सी से प्यारम हुग रंकरम के छित में 2015-16 में राज विसारिया था 2016-17 बंसी कॉल को दिया गया था वर्ष 2017-18 का यह सम्मान भी ख्याद रंकरमी राम गोपाल बजाज को दिया जाएगा ठीक है दिया गया तो जोसे सम्मान यह आपका उन्नीस सो तेरासी चौरासी में सुरूं हुगा था पहली पंडित गिर्जा प्रिसाथ को मिला था 2015-2012 दिरे में पंडित राम साहय को दिया गया था कभी सम्मान 1986 से शुरूं हुआ पहली बार गोपाल किष्ण अडिक को दिया गया था तो यह फिर आपका कुमार गंद हो यह 1992 में शुरूं हुआ पहली बार अजय चक्कवर्ती को द को दिया गया था लतामंगिस का संबान 1984 में शुरूं गया ये पहली बार नॉसाद अली को दिया गया था लटा मंगीस का सम्मान 1984 में शुरूंगा नॉसाद अली को दिया गया था नाना जी देशपोक राष्टी ये सम्मान ये 2013 में शुरूंगा पित अवाथ 118 शू येस Charitable Trust पूड़े को दिया गया था मैतली सरन गुप्त सम्मान यह आपका 1987 में सुरू हुआ पिथम सम्माने स्री समसेर भाधुर सीन को दिया गया था विराश्टी एकवाल सम्मान 1987 में सुरू हुआ पिथम सम्माने पिथम बार अली सरदार जापरी को दिया गया था सरजोसी सम्मान 1992-1993 में शुरू हुआ पहली बारे स्रीहरी संकर परसाई जी को दिया गया था हमेशा परिक्चाओं है या तो पहली बारे जैसे सम्मान दिया गया उसके बारे में पूचेगा या current में जो भी आपका year चला है फिर चाहिए 19 हो या फिर 20 में हो क्योंकि या तो सुरूं का पूचता है या last का अब आपसे यह नहीं पूचेगा कि 12 में किसी मिलाता तेरह में किसी मिलाता तो last का याद रखिए और सुरूं का याद फिर आपका किसोर कुमार संब्मान 1996-97 में सुरूं होगा पितलम संब्मान पिसी दिन magnetisa कि रसी केस मुखरजी को दिया गया था मातमा घंधी राष्टी संब्मान 1995-1996 में सुरूं है पहली बार एक कश्थूर्वा घंधी स्मारक ट्रस्ट इंदौल को दिया गया था फिर है आपका राष्टी है राष्टी इस्तर सर्वुच सिखर सम्मान ये 1981 से तुरू हुआ पहली बार स्रीकांत वर्मा डीके जोसी एवं कार्थिक राम को दिया गया था अरुड़ा सानवाग पुरुसकार ये 19 मई 2015 को महला पंचयात के अउसर पर मुकमंतरी सिखरासिंग चोहन ने ततकाली नोस समय के मुकमंतरी सिखरासिंग चोहन थे ने महला के हिंसा के खिलाब काम करने वालों को अरुड़ा सानवाग के नाम पर एक लाग रुपे के पुरुसकार पिती वर्स दिया जाने की गोशना की थी फिर है आपका मुखमंत्री नारी सम्मान पुरुषकार मद्विदे सरकार द्वारा महलाओं के विरूद अत्याचार और हिंसा के मामलों को मामलों को रोकने के लिए मुखमंत्री नारी सम्मान पुरुषकार दिया जाएगा इसके तहित राज इस्तर पर एक लाख रुपे और जिला इस्तर पर पचास जार रुपे पिदान किये जाएंगे ठीक है तो रहे हैं आपका बीरांगना लच्मिवाई सम्मान राष्टी ये सम्मान ये आपका 2013 में सुरू हुआ पहली बार ये माउंट एवरेश्ट विजेता पहली भारती अमहला सुसरी बच्छन्दी पाल को दिया गया था ठीक है बीरांगना रानी दुरगावती राष्टी ये सम्मान ये आपका 2008 में सुरू हुआ पहली बार राची रोची को रोड करकेटा के लिए को दिया गया था थी बीर सगकर साहें ये उम्रगुनात साहें राष्टी ये सम्मान 2008 में सुरू हुआ पहली बार मेगाले के मेगाले क किन फाम सींग नो किन रेख को दिया गया था ठककर भापा राश्टिये सम्मान यह आपका 2008 में शुरूँगा पहली बार किरल के उत्तर वायनोड इस्तित स्वामी बेवेकानन्द मेडीकल मिसन को दिया गया था महेसी पढ़नी प्रोषकार यह 2008 से शुरूँगा है महराजा अग्यसेन राश्टिये प्रोषकार यह आपका पहली बार रामकिष्ण मिसन वैलूरमत को दिया गया था नेराला इसमीती सम्मान 2014 से तुरू हुआ है इसमें 21,000 रुपे दिये जाते हैं पहली बार राजेश जोसी को दिया गया था मद्पिदेश में चार नई सिखर सम्मान कौन-कौन से मद्पिदेश सरकारत वारा चार नई राष्टी है सिखर सम्मान इस्थापित किये गए यह सम्मान नित नाटक संगीत और दुरलब वादन के चित में उलेकनी एकार करने बाले कलाकारों को पिदान किये जाएंगे इन्हें मिलाकर राजे के सिखर सम्मान तीन से बढ़कर साथ हो जाएंगे नए सिखर संबान के अंतरगत भी संबान निदी के रूम में एक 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 लाख रुपे दिये जाएंगे साहित फिदर्सन कला और उपंकर कलाओं के चित में सिखर संबान पहले से स्थापित थे फिर है आपका कभी पिदीप अलंग करण अमर गीतकार राष्टी है कभी पिदीप के नाम से पहला राष्टी है कभी पिदीप संबान 23 मार्च 2015 को मसीवर गीतकार गोपाल दासनीरज को दिया गया है राष्टी कभी पिदीप संबान 2012 में स्थापित हुए ये 2013-14 में बाल कभी बैरागी को मिले था 2014-15 में सौम ठाकोर 2015-16 में माया गोविन और 17-18 सुरेंसर मागो फिर हैं आपका दीन दयाल पोशन परोष्कार 11 परवड़ी 2017 को इस परोष्कार की गोशना की गई है विदेश में चलना ही विशेस वजन अभियान के तहट सामने आए कम वजन के बच्चों को पोशन इस्तर में सुधार के लिए एक मार्च 2017 से विशेस पोशन अभियान सुरू किया गया है मद्विदेश सासन द्वारन निम्लिकित फिलोसिप पिदान की जाती है तो याद रखना है गजानन गाजा गजानन द्व मादा मुक्ति पर फिलोसिप आपकी साहित के लिए दिये जाती है चक्धर फिलोसिप लोग कला सास्तिय संगीत रूपंकर कला के लिए दिये जाती है अमरिता सर्गेल फिलोसिप आपकी रूपंकर लेलित कला के चित में दिये जाती है उस्ताद अलावदीन खा फिलोसिप ये संगीत के चित में दिये जाती है त्रीकांत वर्मा फिलोसिफ गेर हिंदी भारतिय भासा में हिंदी कविता के अनुवाद के लिए दी जाती है राजिंद मातर फिलोसिफ आपकी पतिकारिता के चित में दी जाती है और इंद्रा गांधी इंद्रा गांधी आपकी फिलोसिफ आपकी परयावाइन के लिए दी ठीक है इन्हें याद रखना है आपको किश्चित में दी चाती है किन से सब्मंदित हैं अब मद्धपदेश के प्रमोग पुरुसकार है उन्हें एक फिलोचार्ट की रूम में देख लेते हैं हम दो रासी इनकी बदलती रहती है तो जो करेंट में आएगी उसे याद रखना है आपको कालीदा संबान यह दिया जाता है आपका सास्तिय संगीत रूपंकर कला रूपंकर कला रंकरम सास्तिय नेत 1980 में स्थापित हुआ सिखर संबान यह आपका साहित पिदर्सन कारी कला रूपंकर कलाओं के छित में दिया जाता है कि चित में दिया जाता है 1980 में तुलसी सम्मान लोक एबं पारंपरी कलाओं कि चित में दी जाती है 1983 में लता मंगेशकर पुरुषकार सुगम संगीत के चित में 1984 में जवाहरलाल नहरु पुरुषकार आधारभूत बिज्ञान तक्निकी विकास इंजिनरी विकास के चित में कभीर संमान भारती है कविता के चित में 1986 च शतासे में मैथली सरन गुप्त संमान हिंदी कविता के लिए 1987-88 में शुरू हुआ एकबाल सम्मान आपका उर्दू साहित में दिया जाता है 1987 से शुरू हुआ सरचोसी सम्मान हिंदी बैंगलेकन के लिए दिया जाता है 1992 से शुरू हुआ कुमार गंदरव सम्मान युगा सास्तिय संगीत कार के लिए दिया जाता है 1992 में शुरूंगुआ थे मात्मा गांदी संवान यह आपका गांदी दर्शन के नूप सामाजिकार के लिए दिया जाता है 95-96 से शुरूंगा किसोर कोमार संवान आपका संगीत के चित में दिया जाता है 1996-97 से यह शुरूंगा फिर आपका देवी देवी अहल लियाव संभा यह आलोचना के चित में दिया जाता है 1996-97 से दिया जा रहा है रामचंद सोकल प्रोशकार बैंगल लिट निवंद इसमार्डस रेखाचित यात्रा आत्मकथा डायरी पत्र रिपोर्टाज के चित में दिया जाता है डॉक्टर विष्णू स्रीधार वाकडकर्स प्रोशकार यह प्राचेन संभदा एवन प्रातात्वीक संस्किती के सरक्षन वासंभर्धन के लिए दिया जाता है 2005-06 से भाभूती अलंकरन अखिल भारतिय इंद्रा गांधी प्रोशकार यह समाज में विषेष्ट 腳षवदान कि लिए दिया जाता है 1985-01 इंद्रा गांधी राष्टी प्रोशकार इंद्रा गंधी राज़ प्रोशकार समाज के किसी विषेष्ट छित में सम्रज़पित सेवाहितु दिया जाता है यह थी आपका जाग्रत तथा दलिद वर्गों के उत्धान में उत्कृष्ट कार्या हितू दिया जाता है 2004 से रानी दुर्गाबती राश्टिय पुरुसका आदिवासियों के विकास के लिए कार करने वाले व्यक्ति वसंस्थाओं को पिदान किया जाता है 2008 से दिया जा रहा है संकर साय एवं रगुनात साय राष्टिय पुरुषकार ठककर बापा राष्टिय पुरुषकार ए आदिवासी समुदाय के नेधन पीडित वपिछड़ी पिछड़े लोगों की पिती प्रेमबा समता पूर्वक रेखा सेवा ही तु दिया जाता है ये भी आपका 2008 से दिया ज चंदसेकर राजाज सम्बान पुरुषकार समास सेवा वद्दिस वक्ति के लिए दिया जाता है 2006 से राष्टिय कभी पिदी पुरुषकार ए राष्टिय तकी कभीता हेतु दिया जाता है 2011 से बीरांगना लच्छमी बाइराष्टिय सम्बान अदम साहज वीजता नारी अदमिया मद्दविदिस की जो सांस्किति संस्था हैं एबं अकादिया उन्हें देख लेते हैं भारत भवन क्या है भारत भवन मद्दविदिस में कला के विकास के लिए पिधान मंतरी इंद्रा गांधी ने 13 फरवरी 1982 को भोपाल में चार्ल्स कोरिया द्वारांडे जायन किये गए भारत भवन का उद्गाटन किया था भारत भवन में निमने च्छे भावें क्या याद रखना है यह भोपाल में है 13 फरवरी 1982 को इसकी उद्गाटन हुए था ठीक है और इसका डिजैन किसने किया चार्ल्स कोरिया ने इसमें सामिल है आपके भवन रूप अंकर य भाग रख या चोदहें भारतिये भाशाओं कि वीताओं का पुस्तकाला था अनेहद या सस्थी वह लोग संगीत समग्री का संगरह माला है अंतरं वह बही रंग एसमें आंत्रिंग एवं बाह्रशनय रंग मांच ललीथ ललित कलाओं का पुस्तकाला एवं अब यह एवं चित्कला से संब्द करम साला हैं फिर है आपका रविंद भवन यह भी भोपाल में इस्तिते इसका संचालन राजभासा एवं संस्किती संचानालाय द्वाला किया जाता है इस भवन में 4,000 दर्सकों के बैटने की चमता है जिसमें सास्तिय नेत संचीत यवं नाटक का आयोजन किया जाता है फिर है आपका मद्विदेश कला परिशद इसकी इस्थापना 1952 में हुई यह भी भोपाल में आपका है यह परिशद खजराहो के समारो तांसें समारो आधी का आयोजन करती है फिर है आपका मद्विदेश हिंदी गरंत अकादमी पिदेश के उच्च सिक्षा विभाग की अंतरवर्वत कारण इस अकादमी की स्थापना 1969 में हुई दुविमासिक पत्थी का रचना का पिकासन इस अकादमी द्वारा किया जाता है उच्छ सिक्षा मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं मद्पिदेश के प्रमुक साहिद एवं ललित कला अकाद्मिया या आपकी अकाद्मियों के नाम हो गए उनकी स्थापना वरस हो गई वो मुख्या ले मद्पिदेश कला परिशत 1922 में इसकी इसकी बोपाल में मदपदेश साहित परिशत उननी सो चंगवन में इसकी इस्थापना हुई ए भी आपका बोपाल में है मदपदेश हिंदी गरंत अकादमी उननी सो नत्र में इसकी इस्थापना हुई बोपाल में इस्थे थे उस्ताद अलाउद्दीन संगीत अकादमी 1989 में हुई मेहर सतना में इसकी स्थापना ठीक है? मदबदेश आदिवासी लोगकला परिशत 1980 में स्थापना हुई ये भोपाल में आपका मद्विदेश सिंधी अकादमी 1983 में हुई इसकी स्थापना ये भी भोपाल में आपका इस्था थे अल्ला हमा इकवाल अकादमी 1984 में इसकी स्थापना हुई भोपाल में इस्था थे मद्विदेश संस्केत अकादमी 1985 में इसकी स्थापना हुई भोपाल में इस्था थे पूरातत्व एवं अब लेखाकार संग्राले 1956 में स्थापना हुई बहुपाल में इस्तित है सुतंता संग्राम इसमारक बवन 1997 में इसकी स्थापना हुई यह भी आपका बहुपाल में अब बात करते हैं प्रमुक संग्राले मद्विदेश के प्रमुक संग्राले क्या है मद्विदेश पूरातत्त एवं संगरालाय एवं सचन संचानालाय की स्थापना 1956 में बोपाल में की गई तथा वर्ष 1994 में राज अभीलेखाकार का सम बिलियन भी इसमें किया गया है मद्विदेश में केंदसासन के संगरालाय पहला है आपका पूरातत्त संगरालय साची जिला रायसेन में है इसमें हिंदू और बहुत दोनों धर्मों से सम्मंदित आउसेस हैं आपके दूसरा है पूरातत संगरालय खजुरावो यह आपका च्छतरपुर जिले में है इसमें चंदेल काल ग्यारवी से वारवी सदी की पितिमाय सुरक्षे थें जिसमें अगनी और स्वाहा, अर्द नारी सुर आदीनाद, गजलच्चमी, मित्वन मूर्तियां प्रमोक हैं राज जिस्तरीय संग्राले 6 कौन-कौन से? केंद्रीय संग्राले गूजरी गवालीं आपका गौली है, 1909 में बना राज की संग्राले भोपल, 1987 में इसकी स्थापना गज्राए पुरतासी पिर 1964 में इसकी ₦ तीसरा केंद्रीय पुरात्त संग्राले इंदोर में, 1931 में रानी दुर्गाबती संग्राले जवलपुर 1975-76 में इसकी स्थापनावी पिर आपका राजकिय संग्राले धुबेला चतरपुर में 1975 में तुल्सी संग्राले रामबन सतना 1978 में दुसेंत कुमार पांडूलिपी संग्राले भोपाल में इस्तित हैं बात करते हैं जिरा संग्राले की इन्नों हैं अपकस्तिपुरी धार मंडला विदीशा सहडोल राजगर देवास मंदसोन और होसंगाबाद में इस पित्थ हैं इनमें से सिवपुरी तीर्थकर पितिमाओं के लिए और मंडला जीवास और सेसों के लिए पिसित्थ हैं इस्थानिय संग्रालाओं की बात करनें तो इनमें भानपुरा इंदो मंदसोन आसापुरी डायसिन महेसुर खरगोन गंधाव फुरी देवास और दमोव में संचालित संचालित इस्थानिय संग्रालाओं में इस्थानिय इस्थर पर प्राप्त पासान पितिमाओं का संग रहे हैं पिर विश्व विद्यालाई संगराले तीन विश्व विद्यालाई विद्यालाई डॉक्टर हरी सिंग और विश्व विद्यालाई सागर जबलपूर में विश्व विद्यालाई जबलपूर विक्रम विश्व विद्यालाई उजयन ने अपने या पुरातत संगराल इस्थाबित कर रखे हैं तो यह था आपका पूरुषकार ठीक है आंगे हम लोग बात करेंगे प्रमुक ब्यक्तियों के बारे में मद्विदेश के जो प्रमुक ब्यक्ति हैं उनके बारे में इसमें लोग बात कर रहे हैं मद्विदेश सामान गयान के बारे में तो इसमें हम लोग अभी तक 25 चैप्टर के खत्म कर चुके हैं 25 25 वा कौन सा था आपका 25 वा था आपका पुरोसकार एवं सम्मान के बारे में ठीक है मद्ध्विदेश के परिपेक्च में थे इसमें बात करने वाले हम लोग प्रमुख ब्यक्तित के बारे में जो प्रमुख ब्यक्ति है मद्ध्विदेश के चैचित उनके बारे में याद र तो सबसे पहले बात करते हैं साहित के चित में साहित के चित में आपके पंडित माखनलाल चतुरवेदी वाल कृष्ण सर्मा नवीन डॉक्टर सिमंगल सिंग सुमन बालकवी वैरागी सरज्जोसी हरी संकर परसाई राजिन दवस्थी असोक बाजपई भवानी परसाथ मिस न के चित की बात करें तो मक्भूल फिदा होसेन बिरिजु महराज कुमार गंदर्व सत्त देवदुवे डॉक्टर एके सेन चंद्र देश सक्सेना यह आपके कलागी चित के प्रमुक व्यक्ति हैं राजनीती की बात करें तो डॉक्टर संकर दयाल सर्मा अरजुन सिंग माद बिहारी बाच्पई बीरेच क्मार सक लेचा फिलम के चित की बात करें हम लोग के तो फिलम के चित में किसोर कुमार असोग कुमार लाइता पवार अन्नुक पूर ओपी नेयर रगवी रियादो मधू जया भादूरी सलीम जावेत किरकिट के छित की बात करें तो अन्य खिलाडियों की बात करें तो पार्थ मानिक रिंगो गुप्ता रीता जैन जवती मेहिता टेबल टैनिस से समद्धि विवेद बैक्तियों की बात करें तो अब बात करते हैं हम लोग सबसे पहले पिर्मुक कलाकारों के बारे में पिर्मुक कलाका बेगम असगरीवाई बेगम असगरीवाई इनका जनम हुआ था 12 अगस्त 1908 को कहां चतरपुर में सास्तिय संगीत की पिसेद गायका थी हैं सिखर सम्मान तांसिन सम्मान पदम सिरी से सम्मानित की गई इनके नेधन की बात करें तो 29 अगस्त 2006 को टीकमगड में हुआ था इनका नेधन का हुआ टीकमगड में 2006 में 1918 में इनका जनम हुआ था फिर आपके विर्जु महराज ब्रिजमोहन मिस्सिन का पूरा नाम है विर्जु महराज कतक समराथ विरुजु महराज का जनम चार परवड़ी 1938 को वर्णाडसी में हुआ था इन्होंने देश विदिश में अनेक नित कारक्रम पिस्तुत करके सास्तिय नेत कतक का गौर बढ आया इन्हें कालिदास पुरुषकार संगंकला पुरुषकार पदम भूसन संगीत नाटक का कादमी लतामंगेश कर पुरुषकार आधी से सम्वानित किया गया है प्रें आपके अन्नुक पूर कौन है अन्नुक पूर अन्नुक पूर का जनम 20 फरवरी 1956 को भोपाल में हुआ अन्नुक पूर ने अपना केरियर रुका हुआ फैसला नामक नाटक से सुरूंग किया था वंसी कॉल, बंसी कॉल, वंसी कॉल का जनम 23 अगस्त 1949 को हुआ, यह भारतिय नाट मंच से संबन्दित हैं, यह अंतराष्टिय अभिनेता नेदेशक तथा लेखक के रूम में ख्याती प्राप्त हैं, रंग विदूसक थेटर गुरुप के संस्थापक हैं, आपके वंसी कॉल, फिरें आपके असोक कुमार, दादा मुनी, असोक कुमार का जनम 13 अक्टूबर 1911 कुगा, इन्होंने अपना अभिना सफर नया फिल्म से शुरूं किया, एक खंडवाज लेके रहने वाले थे असोक कुमार, इन्हें संगीत नाटक अकादमी, फिल्म फियर पुरुसकाल, त इनके निर्धन की बात करें, तो 10 दिसंबर 2001 को इनका निर्धन हो गया, फिर हैं आपके राजीव बर्मा, राजीव बर्मा, राजीव बर्मा का जनम 7 जुलाई, 1948 को हुआ, ये फिल्म तथा दूरदसन के कलाकार है, इन्हें अप्टॉन पुरुसकाल तथा संजर कासलीवा पुरुसकाल से सम्वानित किया जा चुका है, राजीव बर्मा को, फिर हैं आपके अली अकवर खां, अली अकवर खां का जनम 14 अप्रेल 1822 को हुआ, ये भारत के सरफस्ष्ट सरोद बादक में से एक थे, ये उन्हें सरफपितम इलाबाद में अपनी रचना गौरी मंजरी का फिदर्शन किया था, ये महराजा जोदपुर के दरवार में भी रहे थे, अली अकवर खां, फिर हैं आपके बहुत ही मत्पूँ हबीब तनवर सहा, हबीब तनवर सहाब का जनम 1 सेप्टमबर 1923 को, 1 सेप्टमबर 1923 को रायपुर में हुआ, ये पिसे दिनाटक कार थे, इन्हें नाटकों के निजदेशन के रूम में ख्याती प्राप्त है, इन्हें कई राष्टी पुरुषकार के लावा, मैक्सिस पुरुषकार से भी सम्मानित किया जा चुका है, इनकी मित्तिव की बात करें, हबीब तनवर की, 8 जून 2009 को बोपाल में हुई थी, फिर हैं आ इसी वीमारी के कारण देवास की एक पहाड़ी पर गए और वहीं बस गए, इनका मूर नाम सिवपोत्य था, ये देश के उचकोटी के ख्याल गायक थे, लगवख 400 लोग गीतों कि संग्राय कहलता कुमार गंदर्व को वर्स 1973 में विक्रम विस्विध्याले संगीत मारतंड किष्णराओ पंडित किष्णराओ पंडित का जनम 26 जुलाई 1894 को ग्वालियर में हुआ, ग्वालियर गराने के पिती ने थे तिक्ख्याल गायक किष्णराओ भूदपूर ग्वालियर राज की दरवारी गायक थे, बस 1914 में इन्होंने गंदर्व महाविध जहले की स्थापना भी की थी, इन्हें हिंदोस्तान संगीत का सलाका पुरोष कहा जाता है, किन्हें किष्णराओ पंडित को, फिर आपके जादूगर आनंद, जादूगर आनंद साहब का जनम 3 जनवरी 1952 को जवलपूर में हुआ था, ये अंतराष्टी एक्याती के जाद दूगर है, इन्हें बोसेल्स, पुरुषकार, मैजिक ओप, ट्रस्ट अवार्ड तथा अन राष्टी पुरुषकारों से सम्मानित किया जा चुका है, फ्रहाब के जावेद अक्तर, जावेद अक्तर जी का जनम, ग्वालियर में हुआ, ये पिसिद कभी एवं फिल्म ने लेखक हैं, इन्हें नौ बार फिल्म फियर पुरुषकार तथा अनेग बार राष्टी पुरुषकार से सम्मानित किया जगया है, फिल्म उद्द्यों के पिदिश्टिस इस गीत का लेखक को फिल्म जंजीर की पठकता से फिल्म जगत में प्रवेज मिला, फ्रहाब के ओम पिकास चौरसिया, ओम पिकास चौरसिया का जनम 15 दिसंबर 1940 को हुआ, यह विस्व विख्यात संतूर बादक थे, ओम पिकास चौरसिया, फिर आपके तांसेन, बहुत ही मत हुने, तांसेन का जनम 1506 में गुवाली इरजली के बेहट नामक गाउं में हुआ, इनका मूल नाम रामतनू पांडे है, तांसेन का मूल नाम क्या है, रामतनू पांडे, सरपतिम इन्हें रीवा की राजा, रामचंद अपने दर्वार में लाए, जहांसे समराट अकबर ने अपने साथ ले आए, तथा नावरतनों में सामिल किया अकबर ने, भैरव राग, कुगाने वाली मात तांसेन ही थी, पंदरे सो पचासी मेन की दिल्ली में मित्ती हो गए, फिर आपके गुलाब, गुलाम हुसेन खान, गुलाम हुसेन खान का जनम 1927 में इंदोर में हुआ, गुलाम हुसेन खान विख्यात सितार बादक थी, इन्हें बीनकार बाज की संध्या दी गई थी, फिर कौन है तर्याम के अमजद अली खान अमजद अली खान का जनम 9 अक्टूबर 1925 को ग्वालियर में हुआ यह अंतराश्टिय ख्याती फ्राप्त सरोव बादक है यह पदम सिरी पदम भूशन पदम भीभूशन पूरुसकार सहित अनेक अंतराश्टिय पूरुसकार अर्जित कर चुके है फ्रैमकपूल फिदा हुसेन इनका जनम देसंबर 1915 को महराष्ट में हुआ इन्हें वर्स 1966 में पदम सिरी वर्स 1973 में पदम भूशन 1987 में कालीदा सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है इन्होंने इन्दौर के विस्के सबसे लंबी पैंटिंग बनाई इन्दौर में गज गामनी नामक फिलिम का निर्मार किया थे इन्होंने 9 जून 2011 को लंदन में का निर्धन हो गया महमूद फिदा हुसेन का अमीर खान 1913 में इन्दौर में जन्मी ख्याल गायक उस्ताद आमिर खान को भारत सासन के अकादमी अवार्ड वपदम भूसन अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है फिर हैं आपके बाबा अलाउद्दीन खान बाबा अलाउद्दीन खान इनका जन्म तिपूरा बंगलादेश के सेवपूर ग्राम में 1881 में हुआ इस सरोज सम्मराट के नाम से विख्या थे मेहर घराने के बाबा अलाउद्दीन खान का निवास इस्थान मदीना भवन सांती कोटीर संगीत का तीजित इस्थान बाना जाते बर्स 1958 में ने पदम भूसन तथा 1971 में पदम भूसन से सम्मानित किया गया है फिरे हैं आपके बाबा साहिब पूचवाली इनका जन्म बाबा साहब का 15 दिसंबर 1908 को ग्वालियन में हुए बाबा साहब को बर्स 1997 में तानसन सम्मानित से सम्मानित किया गया इनकी निवक्ति बनारस के बसंद करन्या महाविध्याले में का संगीत अध्यापक की रोम में बरस 1964 में हुई थी परन्तु ये एक बरस बाद ही मादव संगीत महाविध्याले गौालियर में उप प्यधाना अध्यापक की स्थान पर इनकी निवक्ति हुई प्रहाप के हापिच हापिल अली खां सरोध बादक उस्ताद हापिच अली खां का जनम 1888 मैं गुआलियर में हुए सरोध बादन की सिक्षा इन्हें अपने पिता स्री नन्य खां से मिली 1960 मैंने पदम भूसंड की उपादी से अलंकित किया गया फिरहापके उस्ताद अली अकबर खां विसिद्ध सरोध समराट उस्ताद अलावदीन खां के पुत्त थे हंगी इस्टॉन नामक फिलिम के संगीत थे तो सर्वशिष्ट परोसकार से सम्मानित किया गया उस्ताद अली अक्बर खां पिथम संगीत गिते जिनका कारक्रम अमेरिकन टेलीविजन से पिकासित पिसारित किया था 1956 में कैलिफोनिया में कॉलेज और म्यूजिक की इस्थापना कीनों नाटक अकादमी का राष्टपती परुषकार और पदम भूश्रण की उपादी से सम्मानित किया गया फिर हैं आपकी उस्ताद कोने उस्ताद निसार हुसेन खां ग्वालियर घराने की पिसेत संगीत कार उस्ताद निसार हुसेन खां का हिंदू संस्किती से अधिक प्रभावित थे आसुतोस राना नर्सिंगपुर गडवाला के इस ख्याती प्यात कलाकार में अपनी पितिभा के बल पर फिलम संगी जगत में अपने पैर जमाली ये थे आसुतोस राना फिर हैं अर्जुन रामपाल फिलम अभीनेता फिडिव सर का जनम 26 नमबर 1972 को जबलपुर में हुआ था अर्जुन रामपाल जौनी वाकर के नाम से चर्चित बदुरुद्दीन जमालुद्दीन काजी हास अभीनेता थे जिनका निर्थन 2003 में हो गया था कभूगा 2003 में आगे बात करते हैं हम लोग विठ्थल भाई पटल साहब के बारे कौन विठ्थल भाई पटल पटल विठ्थल भाई पटल का जनम 1936 में हुआ एक कभी सायर और राजनेतिक के रूम में विख्यात स्री पटल मद्धिदेशासन में मंत्री भी रह चुके हैं ठीक पर हैं मगरी कहा जाता है इनकी रचना की बात करें तो फूले बिचीता किसोरकुमार खंडबा के जनमे किसोरकुमार आदुतिय पिदिवा के धनी थे गायक नेर्देशक और अभी नेता थे किसोरकुमार फिर आपके कभी पिदी बढ़नगर वो जनमे जनमे कभी पिदी ख्याती प्राप्त गीतकार हैं सूर्जावाई खंडे भर्थरी गाई का थी हैं नरेश में था ग्यान पूट ग्यान पीट से सम्भाने थे राहुल बार पूते ये नई दुनिया के संपादक रहे हैं ठीक आप बात करते हैं हम लोग पिरमुख राजनितिक्यों के बारे में नेताओं के बारे में ठीक हैं सबसे पहले बात करते हैं मौलाना बर्गत बूदध के बारे में इनका जनम भोपाल में 2862 में हुगा इन्हों ने अमेरिका में गदर पार्डिय की स्थापना की एक नम्बा पर 1913 को इन्होंने गदर नामक सब्ताहिक पत्य निकाला जिसके संपादक थ 27 सेप्टमबर 1927 को इनका निर्धन हो गया कुसा भाव ठाकरी इनका जनम 1922 में धार में हुगा था भाजापा की पित्पुरुस माने जाते हैं कुसा भाव ठाकरी ठीक पिरें आपके केलास काटचू केलासनाथ काटचू इनका जनम हुगा केलासनाथ का सत्रे जून 1887 को मद्विदेश की जावरा रियासत इंदौर के निकट हुआ था उड़ीसा और पश्चिम मंगाल के राजबाल भी रह चुके हैं वर्ष 1957 से 1962 तक मद्विदेश के मोकमंतरी भी रहे हैं स्री काटचू ने इलावाद लोग जर्नल का सम जर्नल का संपाधन भी किया था फिरें आपके द्वारी का प्रिसाद मिस द्वारी का प्रिसाद मिस का जनम पांच अगस्त 1901 को पादरी गाओं उन्नाव उत्तर विदेश में हुगा था बरस 1963 से 1967 तक मद्विद भी रहे 1922 में इनोंने स्री सार्दा का संपाधन भी किया बरस 1942 में हिंदी का सप्ताहिक पत्तिका सराथी पहरम की सोने इनकी द्वारा रचित पुस्तक है किष्णायन और अनूदिता ठीक है फिरें आपके प्विकाश चंद सेठ ठी कोन है फिकाश चंद सेठ ठी प्विकाश चंद सेठी के बारे में बात करें तो इनका जनम 19 अक्टूबर 1920 को जालरा पाटन में हुए 1970 से 1975 तक मद्विदेश के मुकमंत्री रहें पेकाश सेठी गोवेंद नारायन सिंग इनका जनम हुआ 25 जुलाई 1920 को 1967 से 1979 तक प्विदेश के मुकमंत्री भी रहें मौतिलाल बोरा मौतिलाल बोरा का जनम हुआ 20 देसंबर 1928 को ये 1950 में बर्स 1985 में मद्विदेश के मुकमंत्री बने केलाश चंद जोसी इनका जनम हुआ केलाश चंद जोसी का 14 जुलाई 1929 को देवास जले के हाट पीपल लिया नामा किस्थान बहुआ बर्स 1963 से 1966 तक ये जनसंग बिधायक दल की सभापती रहें 23 जुन 1977 को जोसी जी मद्विदेश के मुकमंत्री बने आगे बात करते हैं हम लोग अर्जुन सींग के बारे में अर्जुन सींग का जनम 5 नवंबर 1930 को 64 जिलासीधी में हुआ था 1980 में ये मद्विदेश के मुकमंत्री बने अर्जुन सींग 2010 में अर्जुन सींग का नेधन हो गया फिर आपकी उमाभारती जी के बारे में बात करें हम लो तो इनका जनम 3 माई 1969 को उमाभारती का जनम 3 माई 1969 को टीकमगर के डुंडा में हुआ था 8 दिसंबर 2003 को मद्विदेश की पित्थम महला मुकमंत्री बने याद रख न इनकी लिखेत पुष्टकों की बात करें तो स्वामी बेवेकाननद 1972 में पीस ओब माई 1978 में मानो एक भक्ति का नाता 1983 में इनकी कौन-कौन सी किताब हैं स्वामी बेवेकानन पीस ओब माईंड मानो एक भक्ति का नाता ठीक फिर हैं आपके आरिप बेग आरिप बेग का जनम इंदोर में दो फरवरी 1936 को हुआ बर्स 1967 से 1972 तक मदप्रदेश विधान सभा के तथा बर्स 1977 से 1989 तक लोगसभा के सदस्वी रहे हैं यह भारतिय जनता पार्टी के राष्टी उपाद्यक्च भी रहे हैं आरिप बेग अब सबसे बहत पूर्ण हैं आपके अटल विहारी बाचपेई साहब अटल विहारी इसको जनम हुगा इनकी सिक्षा ग्वालियरो कानपूर में हुई इनके पिता का नाम था स्री कृष्ण बिहारी बाचपेई इन्होंने भारत चोड़ों आंदोलन में सार्वजनिक जीवन में प्रवेश किया ए जनसंग के संस्थापक सदस्वों में से एक थे स्री बाचप पिदानमंद्री पर पहुचने वाले मद्विदेश के पहले ब्यक्ति हैं यह वर्स 1951-1997 तक लोकसभा के तथाओं वर्स 1957-1977 तक राजसभा की सदस्वी रहे हैं इन्होंने वर्स 1966-67 में करनाडा में आयो जित गुट निरपेच संसदीय समेलन में भारत का पिती ने दित म पांडल का नेतत किया था 1967-1984 तक यह लोकसभा की लोकस लेखा समिथी के अध्यक्ष भी रहें अटल विहारी बाचकई साथ अटल विहारी बाचकई साथ के बारे में बात करें हम लोग तो 1977 में गठित जन्ता पार्टी सरकार में यह विदेश मंत्री भी रहे 1989 में में यह तीसरी बार पिधान मंत्री भी बने थी इनके द्वारा रचित पुस्तरोकों की बात करें तो मेरी एक्वायन कभीताएं जन्संग और मुसल्वान मेरी संसद यात्रा की आत्मगता कभीराज की कुंडलियां मित्यु अत्वा हत्या अमर वलिदान या इनकी पु संकर्दयाल सर्मा कोने संकर्दयाल सर्मा संकर्दयाल सर्मा का जनम भुपाल में हुगा कभ 19 अगस्त 1908 वर्स 1952-1956 तक यह भुपाल इस्टेट के मुकमंत्री रहे हैं संकर्दयाल सर्मा 1906 में मद्पतेश के गठन की बाद डॉक्टर सर्मा राज्य मंत्य मंदल में मंत्री बने ये वर्स 1992-1997 तक भारत की राष्टवती और उपराष्टवती भी रहे है डॉक्टर सर्मा द्वारा लिखी गई पुस्ताप की बात करने तो कॉंग्रिस आप प्रोच टू इंटरन नियान बेटो हो गया ठीक फिर आते हैं आपके सुंदरलाल पटवा सुंदरलाल पटवा सुंदरलाल पटवा का जनम 11 नवंबर 1924 को मंदसों के कुड़ेश और नामकिस्थान पर हुआ 1942 में राष्टी एस्वम सेवक संग से इन्होंने राजनीती में प्रवेश किया पहली बाद 20 जनवरी 1980 से 17 फरवरी 1980 तक उसके बाद 1990 से 1992 तक मदविदेश के मुखमंतिरी रहे हैं विजया राजी सिंधिया राजमाता विजया राजी सिंधिया का जनम 12 एक्टूबर 1919 को हुगा कहां सागर जले में ठाक और महंद के यहां हुगा था नैपाल के राणावन्स के इनके बच्पन का नाम था लेखा देविस्तुरी है यह मैट्रिक पास करने वाली पिथम नैपाली महला थी बिवाह ग्वालियर के महराजा जीवाजी राव सिंधिया से हुगा था पिथम बार 1957 में गुना से लोकसभा के लिए चुनी गई सागर विस्त विद्याले की कुलपती भी रही है चब्दी 25 जनवरी निस 25 जनवरी 2001 को इनका नेधन हो गया फिर आते हैं आपके माधाव राव सिंधिया माधाव राव सिंधिया का जनम ग्वालियर के महराजा के 10 मार्च 1945 कुगा इनकी माता का नाम विजया राजी सिंधिया था पिता का नाम जीवाजी राव सिंधिया था लोकसभा सांसद गुना से 1980 तथा ग्वालियर से 1984 के दवारान रहे तीस सेप्टमबर 2001 को एक बिमान गटना में इनकी मित्ति हो गए थी मादवराव सिंधिया की बीरेंद कुमार शकलेचा शकलेचा जी का जनम चार मार्च 1930 को हुआ था कब हुआ चार मार्च 1930 को एस सम्विदास आसन के उपन मुकमंत्री रहें तथा वर्ष 1978 से 1980 के बीच मद्विदेश के मुकमंत्री रहें याद रखना पित्थम गैर कांगरे से मुकमंत्री थे फिर आती हैं आपकी सबनम मौसी जी बर्ष 2000 में तब सन 2000 में सहडोल जिले के सुहागपूर विधान सवा से उप चुनाव में विधायक पधितू निर्वाचित होने वाली भारत की पहली किन्र थी ये सबनम मौसी पहली किन्र विधायक थी याद रखना कहां से सुहागपूर से फिर अब बात करते हैं हम लोग मद्विदेश के प्रमुक समाज सेवी के बारे में जो समाज से भी हैं उनके बारे में सुबाराओ एक कॉंग्रिस से बदल के से सम्मद रहे इन्होंने चंबल गाटी में डांकों के आत्म समर्ण पर में मतपूर्ण भूमिका निभाई थी सुबाराओ जी ने इन्होंने मुरेना जिले में एक गांधी आस्रम की भी स्थापना की थी रई इसा खान इनका जनम उन्नी सो नंचास में हुए भौपाल गैस कांड में बेरोजगार हुए गैस पीडित परिमाहिलाओं को रोजगार तथा अधिकार दिलाने की तु रईशा खान पेया दिलसील है गैस पीडित स्वयम सेव जी महासंग द्वारा इन्हें सम्मानित भी किया जा चुका है पर हैं आपके कांता कांता बेन तयागी कांता बेन तयागी का जनम हुआ 27 मई 1924 हो इन्हों ने बस 1993 में खरगोंजली की सुदूर आधिवासी अंचल मेश्थित ग्राम निवाली में कन्या आश्रम की नीव रखी थी किसने कांता बेन तयागी ने फिर हैं आपके मंगल डॉक्टर मंगल पिरसाद अगवाल जी के बारे में हम लोग बात करें तो मंगल पिरसाद अगवाल का जन्म हुआ 9 जून 1935 को डॉक्टर अगवाल ने सर्व जातिय एकता इवं छुआ छूत मुनमूलन नसामुक्त गोवर गेसेंद अंबर चर्खा सर्मदान से तालावों का निर्मार मानस प्रिचाल तथ मद्दात सिक्षा के काम करके असीम ग अगवाल ने इनकी इन उपलब्दियों के कारण इन्हें मद्दपिदेश गुजरात महराश्ट तथा गोवाद्वारा सर्वसिष्ट समनवेक पुर्षकार मिला हुआ डॉक्टर मंगल पिर साथ अगवाल जी को फिराती हमारे निर्मला निर्मला बुच्ष सामाजी कारिक करता राज की पूर्मुक्ष सचिव पबलिक इंटर्प्राइजिज सेलेक्शन बोर्ड की चेयर्मेन और राष्टिय पर्यावाण अपीलिय अथोर्टी में मत्पूर्ण पदवरेक पर रहने वाली निर्मला बुच्ष महला चेतना मंच की स्थापना कर गरी महलाओं को आत कौन कौन है? सबसे पहले हमारे मुस्ताः अली। मुस्ताः अली का जनम 14 दिसंबर 1904 को इंदर में हुआ, वर्ष 1931 में इन्होंने अपने पिथम टेस्ट तथा वर्ष 1922 में बाबन में आपना अंतिम टेस्ट मैच खेला था। इन्होंने पित्थम सैनी के मैचों में दसजार से अधिक रन बनाई यहने पदम सिरी से भी सम्भानित किया जा चुका है मुस्ताद अली खांगो विदेशी धरती पर सतक जमाने वाले पहले भारतिय क्रिकेटर हैं मुस्ताद अली खांग अठारे जून 2005 को इनका इंदौर में नेदन हो गया फिर आपके नरेंद हिरवानी नरेंद हिरवानी का जनम 18 अक्टूबर 1968 को हुगा 1987-88 में एक टेस्ट में वेट इंजीच की खलाब 16 विकिट लेने का विस्त रिकॉर्ड इनकी नाम है बर्स 1988-89 में ने विक्रम पुरुसकाल से सम्मानित किया गया था नरेंद हिरवानी को फिर आपके राजे सुरी डोल किया महला किर्किट की इस अंतराष्टिय ख्याती प्राप्त खिलाडी ने 1975 में ओल राउंडर के रूम में भारतिय टीम में प्रविश किया इन ओने बर्स 1976 में उस्टिलिया नियुजीलेंड के दोरी फ़ल अपने सरफशिट पिदरसन का लोहा मनवाया फिर हैं मधुयादो जी ये अपन ये भारतिय महला होकी की अंतराष्टिय ख्याती प्राप्त खिलाडी है इन ओने बर्स 1989 में और 1981 में भारतिय टीम का पिति ने दित किया फिर आपकी संक्र लचमड जी इनका जनम इंदवर में 7 जुलाई 1933 को हुगा किनका शंक्र लचमड का इनओने वर्स 1964 में ओलम्पिक खेलों में भाग लिया इनो Merciis April में एसियाई खेलों में भारत की होकी टीम का निदित किया फरें आपकी संध्या अगबाल जी, संध्या अगबाल जी का जनम 1963 में इंदोर में हुगा इबारतिय महला करकेट टीम का पिती निदितिक कर चुकी है इन्हें अर्जोन पुरुषकार तथा बिक्रम पुरुषकार से भी संध्या अगबाल जी को फिरें आपकी इसने गिद्धा मेहिता इबारतिय टेवल टेनिस खलाड़ी थी इन्होंने अंतरश्टी इस्तर अनेगबार भारत का नेतित किया अब लोग हम लोग बात करते हैं पिरमुक साहितकारों के बारे में सबसे पहले बात करते हैं मुल्ला रमुजी मुल्ला रमुजी का जनम भौपाल में 21 मई 1896 को हुआ इन्हें देश बिदेश में अपनी रचनाओ के कारण ख्याती मिली बरस 1921 में मुल्ला रमुजी कोई पहली किताब गुलावी उर्दू पिकासित हुई बौपाल में संस्किती भवन की इमारत का नाम मुल्ला रमुजी संस्किती भवन लखा गया माखलाल चतुरवेदी माखलाल चतुरवेदी का जनम 4 अप्रेल 1889 को होसंगाबाद के बावई में हुआ था इन्होंने करमबीर का संपाधन भी किया इन्हें अनेक पुरोसकारों से सम्मानित किया जा चुका है जिसमें आपके भारत सरकार द्वारा फिदत पदम भूसन भी सामिले माखलाल चतुरवेदी जी की प्रमुक रचनाव की बाद करें तो हिमक्रीटनी हिमतरगनी ये योगचरन समर्पन मरंजवार साहत देवता आधी है इनका देहानवास देहावसान निर्दन इनका 1968 में हुगा फिर आते हैं के कौन संकर संकर परसाई हरी संकर परसाई जी का जनम 22 अगस्त 1924 को गा इनकी प्रमुक रचनाव की बात करें तो हसते हैं रोते हैं जैसे उनके दिन फिर रानी नांगपरी की कहानी सिकायत मुझे भी ए और अंत में ये सभी हरी संकर परसाई जी की रचना है फिर आते हैं बालकिष्ण सर्वा नमीन बालकिष्ण सर्वा नमीन का जनम 1897 में मद्विदेश के साजापूर जिले में हुआ था कहां साजापूर जिले में इन्होंने गड़े संकर विद्ध्यार्थी के साथ पिरताब नामक पतिका का सहसंप संपाधन किया था बालकवी बेरागी बेरागी जी का जनम मंद्वसओर में हुआ था कहां हुआ मंद्वसओर में इस्पिसित कभी तहां सक्रिये कांगरेस कारिकरता एवं सांसद रहे राष्टी-मजदूर संग के अध्यक्ष भी रहे हैं कॉन बालकवी बेरागी भावानि परसाथ मिस पवानी परसाद मिस्ट का जनम 23 मार्श 1914 को टेगरिया गाओं में हुआ था कहां टेगरिया गाओं में इन्होंने 1947 से 1949 तक विचार नामक पत्तिक्या का संपदन किया बर्स 1972 में इन्हें साहित परिशत का पुरुषकार बर्स 1973 में साहित अकादिमी पुरुषकार बर्स 1973 में देहली साहित कला परिशत पुरुषकार तथा गालेव पुरुषकार से भी संबानित किया जा चुका है किने भावानी पर साथ मिस्टे जीगो फिर हैं आपके राजंद कौने राजंद अवस्थी राजंद अवस्थी जी का जनम 25 जनवर 1931 को जवलपुर में हुआ यह पत्थकार एब हम हिंदी के पिसिद लेकक हैं यह अपनी पत्थिकाओं के संपादन के रूम में भी कार कर चुके हैं जिनमें कादम मिनी प्रमोक्रे सिम्वंगल सुमन सिम्वंगल सुमन जी का जनम 14 अगस्त 1915 को हुआ हिंदी के इस पिख्याद कभी को वर्स 1987 में सारसुत संभान प्रिदान किया गया विक्रम विष्विध्यालय के खुलपती भी रहे हैं सरज जोसी जनम 1931 में उज्जैन में हुआ इन्होंने कई पुस्तक रहा किनारे बैट किसी बहाने तिलिम्स और दूसरी सतय इनकी पुर्मुक कभीता हैं पिर बात करते हैं राजंद तिवारी कौन राजंद तिवारी के बारी में राजंद तिवारी के जनम 19 फरवरी 1938 को हुआ देनिक नई दुनिया के संपादक भी रहे हैं राजंद तिवारी राजश्री राजंद तिवारी कौपत्तिकारता में रचनातमा को पलपदियों होती ओप राश्पति तथा लोकसभाब द्यक्ष द्वारा संबानित किया जा चुका है डॉक्टर बसीरवद्द उर्दू सायर के सीज सायर एवां मद्विदेश उर्दू अकादमी के मीर तकी मीर संबान से संपानित डॉक्टर बसीरवद्द का नाम उर्दू सायरी के पित्थम पायदान पर है डॉक्टर बसीर वद्द की रचनाय हैं तुम्हारे लिए आज आजादी के बाद उर्दू गजल का मुतालवा आदीन की प्रमुक रचनाय हैं साहत अकादमी प्रुसकाल से सम्मानित किया जा चुका है ये मद्विदेश उर्दू अकादमी की अध्यक्ष भी रहें डॉक्टर बसीर बद्द प्रमेहर रुत्रा रुत्रासा परवेज बहु पिसंसीत कहानीकार इवा अपन्यास कारें इन्हें सुबद्रक मारी चोहान पुरुसकार बेजिंग जो देव पुरुसकार उत्तरपदेश हिंदी संस्थान पुरुसकार पदम सरी से सम्मानित किया ज अकेला पलास अंतिव पढ़ाई राजिंद मात्र राजिंद मात्र के जनम धार जिले में 17 अगस्त 1935 को हुआ है इन्होंने इंदोर से कासित नई दुनिया से राष्टी है एवं अंतराष्टी राजनीती पर लेखनकार भी किया है यह गुजराती कॉलेज इंदोर में अंग् अध्यापक भी रहे हैं राजिंद मात्र कुछ अन नहें जैसे जगदीश सरण बर्मा इनका जनम सत्ना में हुए था जगदीश सरण बर्मा का सरवोच न्याला के मुख न्यादीश पत तक पहुंचने वाले राज को पहुंचका राज को गोरंवित किया है इनोंने प्रें भारतिये चिकित्सा का समुचित पिसार करने वाले डॉक्टर गांगुली को राश्पती राजिस्पाल मदर्टेशा तथा अन्नस्थानों द्वारा पुरुस्कित किया जा चुका है डॉक्टर अन्वर आलम अंगले आपके क्या हैं डॉक्टर अनवर आलम इनका जनम 5 सोद उत्पादन इवब पिसंसकंड में यंत्रों का विकास आदी गौरब पूर्ण उपलब्दियों के लिए सम्मानित किया जा चुका है तो फिर हैं आपके रमेश चंद लाहोठी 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 होठी गुना निवासी सरवचनय लेके मुखनयादिस रहे हैं फिर है अनिल काकोडर कर बड़वानी में जनमें विग्यानिक जुभारती परमाडू ओड़ जायों के अध्यक्च भी रह चुके हैं रजनीस ओसो के उपनाम से विख्याद स्री राजिंदुक्मार जेन और रजनीस का जनम कुछवाड़ा गाउं बरेली तैसीर रायसेन भोपाल म मैं याद रखिए ओसों के उपनाम से जाना जाता है प्रेपी एन बेसेन इनका जनम ग्यारे जनवरी उननीस वरतालीस को हुआ यह पिख्याद माइक्रो वाइलोगी बिग्याने के यहने यूएस नेट्वर्क साइंस फेलोसिव तथा यूजी सी के पितिष्टित परोक्सकार से सम्मानित किया जा चुका है किसे पी एस विसेन को वे था आपका क्या पिरमुख जो भी आपके व्यक्तित थे मद्विदेश के उनके बारे में आंगे हम लोग बात करेंगे प का चलिए तम लोग बात कर रहे हैं मद्विदेश सामानी ग्यान के बारे में में तो इसमें अभी तक हम लोग छबीष चप्टर खतम कर छुकी आप का अति चप्तर चप्टर चप्टर बात्यश का पून था पिरमुख daylight जो भी मंद्विदेश के पिरमुख व्यक्तित प्रएटन पुरातात्विक इस्थलों के बारे मद्धविदेश के परीपेक्ष में देखेंगे याद रुखिए आपके जितने भी चेक्टर मद्धविदेश सामान ग्यान के नाम से जुआ कि फिले लिष्ट सूची है उसी में मिल जाएंगे ठीक है एक ही जब परेटन एवं पुरा तात्विक तात्विक इस्थल सबसे पहली बात करते हैं किलों के बारे में मत्पदेश के जो किले हैं, उनके बारे में, किलों में बात करते हैं, गौालियर का किला, कौन सा? गौालियर का किला, इसे किलों का रतन कहते हैं, पूरुप का जिब्राल्टर कहते हैं, किलों का सिर्मोर कहते हैं, भारत के समस्त दोगों के कंट हार में पंडित मड़ी भी कहा किलों का रतन, पूर्व का जिब्राल्टर, किलों का सिर्मोर, भारत की समख से दुर्गों के कंठार में पंडित मड़ी भी कहा जाता है। इसका निर्माट कच्वाहा बंसी राजा सूरसेन ने 525 में इसवी में कराया था। किसने करवाया था। सूरसेन ने 525 इसवी में। ग्वालियर के किले के 5 द्वार हैं। आगल गिरी या जैसे आलम गिरी कहते हैं। हिंडोला, गुजरी महिल, चत्रवोज मंदिर दरवाया, हाधी पोर दरवाया। ग्वालियर के क्ले में निम्निहमालते महत पूने हैं। आपका मान मंदीर, गुजरी महिल, तेली कहा मंदिर, हाधी की विछायल पित्मा, तौमान नरेश, अनरेश, मान सिंघ द्वारा निर्मार कराया। बादल महल, हिंडोला महल, चतुर्दोज मंदिर, यहां के वालियर की कले में निमने मात् तेली का मंदिर, उत्तर भारत में एक मात् देविड सैली से निमन मंदिर, इस पॉइंट को याद रखना बहुत मात् पुन है तेली का मंदिर उत्तर भारत में एक मात द्रवड सेली का से बना मंदिर सास बहू सहस्त वाहू का मंदिर ग्यारवी सदी में राजा महिपाल द्वारां 293 में निर्मित हुआ इसमें भागवान सहस्त वाहू की मूर्ती थी विश्नू की मूर्ती इस केले के तल अटी में पंदरवी सताब्दी के राजा डोंगर सिंग द्वार बनवाई गए जैन मंदिर है जिसमें सरबादी कुछी पितिमाद जैन तीर्थ कर आदिनाथ जी की है इसी केले में मत्विदेश का सबसे बड़ा गुरू द्वारा दाताबंदी छोड़ है तीर फिर आता है आपका धार का किला पता है इस चेप्टर से एक दो कुष्चन हर बार आपके आते रहते हैं मत्विदेश में कौई भी आपका एकजामू उसमें आते रहते हैं इसकेले का पुना निर्माड 1346 में मुहमत बिन तगलक ने दच्छिड विजय के दोरान देवगरी जाते समय करवाया था इसकेले के अंदर देवी कालका मंदीर का निर्माड परमार नरेस मुझ ने करवाया था इसकेले में पेशबा बाजी राओ का जनम हुगा था पेशबा बाजी राओ का जनम किस में हुगा धार के किले में 1732 में मराठाओं ने इसे अपने अधिकार में ले लिया इस के लिए में खरवुजा, खरवारा, महल इस्तित है अब्दुल, साहे चंगल का मकबरा भी इस के लिए में इस्तित है थिर्फ बात करते हैं लोग असीरगड के किले के बारे में कौन सा? असीरगड का किला यह आपका बुरहानपुर जिले में अवस्तित थी इसका निर्माड दसवी सिताफदी में अहे राजा असाने ने करवाय था इसको दच्छड का प्रवेश द्वार कहते हैं तथ हम बुरहानपुर दर्रा भी कहा जाते है सिम मंदिर एवं आसा देवी की पितिमा इसी कले में इस्ते थे आपकी मुम्ताज महल की मित्यू इसी कले में हुई थी मुम्ताज महल की मित्यू इसी कले में हुई थी इस कले के दर्वाजी को अकबर ने सोने की चावियों से खुला था इसे 250 मीटर मुची दीवारों वाला द्रुग भी कहा जाता है फिर आता है आपका चंदेरी का किला कौन सा? चंदेरी का किला मुगावली असोग नगर में अवस्थे थे चंदेरी के किले का निर्माट पिती हार वंस राजा कीर्थी पाल ने 11 सदी में कराय था के किले में निम्न मस्वूर इमारते हैं हवा महल, जोहर, कुंड, नौखंडा महल और खुनी दर्वाज़ जोहर कुंड 1528 में बावर के आकमर के समय आठ सो राजपूत रानियों ने पेजुलित अगनी में प्राण त्याग दिये थे इस समय यहां इसका सासक मैदिनी राय था ठीए अंगला है हमारा बांदवगड का किला त्योंसा बांदवगड का किला आपका उमरिया में है ओमरिया जिले में है टी ओमरिया जिला में चोदेवी सताप्दी में बगेलखंड के राज़ा ब्रग देव द्वारा नेवित कराए यहां सेशा साही तालाब बभिश्नु मंदिर अवस्तिते थे बांदवगड राष्टिय पार्क में अवस्तिते यह किला बिंध्यांचल परवतमाला पर 900 मीटर की उंचाई पर इस्तिते सोलवी सताप्दी में बगेलखंड के राज़ा विक्रमादित ने अपनी राधनी बांदवगड से रीवास्ताने अन्तित की थी कहा जाता है कि बांदवगड के 800 फेट मुचे परवत परिष्टित इस प्राक्तिक के लिए वो भगवान सरी राम ने लंका बिजय के बाद अपने माता अपने ब्राता लच्मन को मेहट सरूप देकर लंका पर निगाह रखने को कहा था बांदवगड के द्रोग में चमतकारी योगी की समादी तथा चीर सागर कुन इस्तित है आगे बात करते हैं लोग आजयगड का किला यह आपका पन्ना जिली में है आजयगड का किला का है पन्ना जिली में इसके लिए कि निर्माड राजा आजयपाल ने कराया था यह किला बारी पत्रों की नकासी के लिए पिसिद्द इसके लिए में राजा अमन का महल इस्तित है, ठीक है, ओर्चा का किला, यहाँ याद रखी अब, टीकम गड़ जिले में पहले अवर्श दिता, लिकिन जब से आपका निवारी जिला बना हुआ है, तो ओर्चा जो तहसिल है आपकी, यह आपकी निवारी जिले में आने लगी है, तो आप कोई भी ओर्चा में जो भी है, वो सभी निवारी जिले में आ गया है, ठीक है, ओर्चा के किले का निर्माट बुंदेल बन सी, राजा बीर सींग, बीर सींग बुंदेला ने करवाय था, यह दुरूब बैदवा नदी के किनारे इस्ते थे, इस दुरूब में निम्न मंदिर है, चत्तुर निम्हारा मंदसोर का महल, मंदसोर का किला, इसका निर्माट 14 वी सिताब्दी में अलावदीन खिल जीने करवाय था, यहां पर 500 बर्स पुराना ताफिसुर मंदिर इसते थे, कहां, मंदसोर के किले के, इस किले में 12 दर्वाजे, जिसमें भाई दर्वाजा, खानपूर, मह मादेव घाट दर्वाजा, मंदी दर्वाजा, फिर मोखें, फिराते हम लोग नर्वर का किला, सिवपुरी जिले में अवस्तित है, इस किले का निर्मार राजा नल ने कराए था, यह किला राजा नल, एवन दमयंती के, पेहने कथा के लिए पिसित है, यह चेत, कछवा है, तुमर और जैपुर के राजगराने के लिए भी विसित है, फिराते हम लोग मकडाई का, मकडाई का किला, हरदा जिला, मुख्याले से 30 किलो मीटर दच्छिडपूर में इस्तित है, मकडाई राजपरीबार के राजा, मकरंद साहने, फिंडारियों के हामलों के बचाओ से, किली इस किले का निर्मार कराया था, किले के समीपी जादूगर मालन कमात महल भी इस्तित है, फिरापका सबलगर का किला, मुरेना जिले के, सबलगर तहसील में इस्तित इस किले का निर्मार करोली के यदवनसी राजा, गोपी सिंग ने अठारवी सतापती के पूरवाद मे कराये थे, चार प्रविश्द्वार वाले के अंदर राजा नवल सीन की हवेली इस्तापे थे, फिर आपका मंडला का किला, यह आपका मंडला जिली में उसते थे, यह दुरुब बंजर एबं नर्वदा नदी के संगम पर उसते थे, इसका निर्माट कौन नरेश, नरेश, न निर्माट निजाम साय ने करवाय था, गिन्नोर गड का किला, राय सेंजली में अवस्ति थे, इस दुरुब का निर्माट, तेरे भी सतापदी में महराजा उद्दय बर्मन ने असरफी पहाडी पर करवाय था, यह छित, सुक, छित कहा जाता है, क्योंकि इस छित में तोते बहुतायात में पाई लाते हैं, इसलिए इसे तोतों का खिलावी कहते हैं, किसे गिन्नोर गड के किले को, ठीक है, फिर आप दे हम लोग, राय सेंजली का किला, इस दुरुब का निर्माट सूलेवी सतापदी में राजा, राजबसंती ने करवाय था, इस दुरुब में न तालाव अतेम्त पिसित थे, तालाव के किरान लच्चमी नारायन मंदिर भी आपका इस्ते थे राय सेंजली के किले के, आंगे बात करते हैं हम लोग, इसमेड़िये तत्त कुस, इस से सम्मादिर महत्तमुख थे, इनकी बारे में भी हम लोग जन लेते हैं, राजमंदिर के इन्मार राजा सीम जुदेव ने करवाय थे जो खंधर के रूम में और्चा द्रुप की निकट इस्तित थे मुरेना जिले की आसन नदी के किनारे इस्तित कुदवार का पुराना किला जिसका निर्वार अठारवी सद्धी में गोहत के साथ जाट टाजा राना चटपती ने करवाय था मंदसोर के लिए में नावली कस्वे के समीप इस्तित हिंगल लाजगर का दोज तथा नर्वदा किनारे इस्तित महेसल द्रुप भी मद्धपदेश की इतिहासिक पिष्ठ मूमी के अंग्मिय राजगर में अवस्तित नर्सिंगर के के लिए को कस्मीर एमालवा भी कहते हैं पूछ लेगा आप से नर्सिंगर के किले को क्या कहते हैं कस्मीर एमालवा कहते हैं यादरग्रा जाजगर में इस्तित ते हैं धार जिले में अबस्तित सोलवी सदी में निर्विन मांडू के द्रुख का निर्माड बाजबाहद उन्ने करवाय था दतिया के किले का निर्माड बीर सिंग देव ने करवाय था इसकले के द्वार फर भावानी सिंग ने जश्टिस इजदा दी जैम ओप क्राउन लिखवाय था किसने भावानी सिंग ने कनहरगड का किला दतिया संद नदी के तट परवस्ते था अटेर का किला बागोहत का किला आपके भेंड जिले में है पिरमुक महलों की बारे में बात कर लेते हैं हम लोग गूजरी महल या दान महल गवादियर में इस्ते थे गूजरी महल या फिर दान महल आपका गवादियर में इस्ते थे मानसीन द्वारा मिगनैनी के लिए बनवाए गया थे मौती महल आपका ग्वालियर में जीवाजी राओ सिंधिया का महल है एक नमपर 1956 से पूर मद्ध भारत का विधनसबा भवन रहा है मौती महल जैविलास पैलिस ग्वालियर में इटालियन सैली पर निर्मित सिंधिया का निवास इस्थान तथा बरतमान में संगराला है बगेलियन महल मंदला में है मौती महल के पूर में आठ किलोमीटर दूर नर्वदा नदी के किनारे इस्ते थे मदन महल जबलपूर में है गौंडर राजा मदन साह द्वारा निर्मे थे खरगूजा महल दार में दार के लिए में इस्ते थे राजा रोहित का महल राहसन के दुरुग में राजा राजवसंती द्वारा निर्मे थे बादल महल इत्दार महल राहसन के लिए में इस्ते थे सत्खंडा मुहल आपका दतिया में इसते थे राजा अमनь का महल अजेगड पन्ना अजेगड त्वारा निर्मे थे अजेगड पन्ना में सते थे किस pen by अ erm अ जहांगीर महल आपका ओर्चा में इस्ति थे बेशिंग द्वारा बनवाए गया थे राज मंदिर आपका ओर्चा में बेशिंग द्वारा बनवाए गया था असरफी महल यह आपका मांडू धार में अफगानी कला में बना हुआ है कटोरी नुमा बना हुआ है दाई का महल रानी रूमती का महल आपका मांडू में है बाज बहादुर की प्रयसी रानी रूमती का महले जहाज महल आपका मांडू में है हिंडोला महल आपका मांडू में है एक उचमत्रून आपके महल में याद रखना है अब बात करते हैं परेटन इस्थल मत्पदेश के परेटन इस् पच्मडी के बारे में, पच्मडी पिरमुख खेल इस्टेशन है, होसंगाबाद जिले में पपरिया इस्टेशन के निकट इस्थे थे, जबसे पहले आपको याद रखना है, पच्मडी पिरमुख खेल इस्टेशन है, यापका होसंगाबाद जिले में, पिपरिया इस्टेशन के निकट इस्थे थे, इसकी खोज केप्टन फोर सोथ ने की थी, याँ दर्शनी इस्थल है, पिए दर्शनी, फॉइंट, हांडी कोई, यह भी आकार का है, जटासंकर गुखाएं, अपसवरा बिहार, रज़त पिरपाद, राजगिरी, लांजी गिरी, आईरीन, सरोवर, जलावरन, चोरागड, धूबगड, पांड़ा गुखाएं, महादेव, गुफ्त महादेव, वीन बादक की गुफाण, सर्दार गुफाद, राजी की पुलिस पिसीच्छन साला, बेडा गाट, यहां आपकी दर्शनी है, इस्थल है, सौंदर के कारण ही पच्मणी को सत्पोड़ा की रानी और मद्ध्विदेश का कस्मीर कहा जाता है पच्मणी को क्या का कहते हैं, सत्पोड़ा की रानी और मद्ध्विदेश का कस्मी, वाइव स्पियर रिजर्व, विदेश का पहला आपका पच्मणी में ही इस्थे थे प्रिये दर्शनी पाइंट परी कैप्टन फार सोथ ने सरपितम पच्मेडी की खोच की थी 1964 में स्रीमती इंद्रागांदी यहां आई और इनके बच्पन का नाम पर इस पाइंट का नाम प्रिये दर्शनी पाइंट पाइंट रखा गया दोगड़ को पूर में स्री हरोवस कोड़ भी कहा जाता था राजन्द गिरी तुराची नाम पैनूरम पूर्वराष्टवती राजन डॉक्टर राजन पे साथ की सम्मान में इसका नाम राजन्द गिरी कर दिया गया है फिर वात करने वाले हम लोग अमरकंठक के बारे में पूस्व राज तहसील पूस्व राजकर तहसील अनूप पूर्जले में इस्तिते नर्वदा सौन जोहिला तीन नदियों का उदगम इस्तल है अमर कंठक से आपकी नर्वदा, सौन, जोहिला, नदियों का उद्गमिसकल है मतलब यहां से यह नदिया निकलती है 2005 में इसे पवित नगर गोहसित किया गया है अमर कंठक में आपके दर्स नहीं है इस्थलों की बात करें यहां नर्वदा माई के मंदिर में नर्वदा देवी और पार्वती देवी की इतिमा भी इस्थित्र है ठीक है बात करते हैं लोग खजराहो आपका छतरपोर जिले में इस्थे थे कहां है छतरपोर जिले में चंदेल राजा धंग द्वारा निर्मित मंदिल ग्यारवी सदी में जो इरुनवस्को की विस्थरोगर सोची में 1986 में सामिल किये गए सबसे पहले आपको याद रखना है कि खजराहो आपका कहा है छतरपोर जिले में इसका निर्मार किसने करवा है धंग देव ने धंग राजा चंदेल राजा धंग ने ग्यारवी सदी में खजराह में दर्शनी ये स्थल कौन-कौन से हापके कंदरिया महादे मंदिर चोंसा टेवनी चित्त गुप्त विस्वनात मंदिर लच्मन मंदिर मान्त गेसुर मंदिर पारसुनात मंदिर घंटाई मंदिर आदीनात मंदिर दूलादेव मंदिर चतुरभूज मंदिर पैनी नो धरम से समद मंदिर हैं खजराहों के मंदिरों को भुभूलेक दिरिष्टी से थीन भागों में पश्चेम समगोव पूर्वी समगोव दर्चिन समगोव में बाटा गया है भी बात करते हैं लोग मांडू के बारे में किसके मांडू के मालवा का सौंदर स्तले मांडू को साधिया बाद अर्थत हर्स्क नगर के नाम से जाना जाता है मद्वदेश की धार जिले में इस्तित्य थे मांडू का प्राची नाम मंडव दो गया मांडावगड था ठीक है मांडू के बारे में और आगे बात करें तो दिलावर खां कि पुत होसंग साहे ने 1405 में अपनी राध्धानी धार से मांडू को बनाया था 1500 चंगुन में बाज बहादूर के अधिपत में आया जिसने जहाज महल हिन्नोला महल का निर्माण कराया दर्सनी यह स्तलों की बात करें यहां तो मांडू का परकोटा जिसमें बारे दर्वाजे हैं रामपूर, तारापूर दर्वाजा, जहांगीर दर्वाज़, दिल्ली दर्वाज़, जहाज महल, हिंडोला महल, जामा मस्चित, असरपी महल, हौसंग, साहे का मकबरा, रेवा का कुंड, रोव मती मंडव, नील कंट महल, हांती महल, लुहानी को फाए, बाज बहादूर तो बात करते हैं हम लोग सांची के बारे में सांची र्हाय सेंजल्य में स्थिन अगर बुपाल से 45.000 मिटर दूर इस्थ है बुपाल से 45.000 किलो मिटर दूर है कौन से जल्य में राय सेंजल्य में यहां इस्तित इस्तूप का नित्मार्ट काकडाय या बौध स्रीपरवत चेतेगरी विदिसगरी मौसमराट असुक ने अपनी राणी विदीशा की महादेवी के कहने पर कराया था इस्तूप की संख्यात तीन में मौगलियान और सारीपुत की अस्तियां रखी वी हैं इस इस्तूप की रेलिंग संख सासको ने बन वाई थी 1989 में कब 1989 में इस इस्तूप को यूनेशको की विस्थदर्वर सूची में सामल किया गय है इस्तूप संख्या एक जिसे महा इस्तूप या दाग्रेट इस्तूप कहा जाता है कि ये सोग ने सांची से कुल 84 हजाल इस्तूपों का निर्माड कराया था फिर आते हम लोग विदीसा किसमें विदीसा इसका प्राचीन नाम है भेलसा या बेशनगर प्राचीन नाम इसका महा महामालिस्तान या मिवासा है विदीसा के आपको अननाम याद रखता है भेलसा या पिसनगर इससे कहते हैं या इसे महामालिस्तान या मिवासा भी कहते हैं युनानी राजा एंटियो कोडस ने अपने दूथ हेलियोडोरस को बिदी साहब भेजा उसने गरुन अंकित इस्तम लगवाया इसे खंबा बाबा भी कहते हैं दरसनी इस्तल लोहांगी सिला, गुमज, बीजमंडर, समराट असोख नशागर, हलाली सागर भी इसे कहते हैं बात करते हैं गौलियर के बारे में, इसकी स्थापना आप भी गालाव रिसी के नाम पर की गई गौलियर की स्थापना गालाव रिसी के नाम पर की गई गौलियर में दरसनी इस्तल हैं आपके लिए गौलियर दो, लालवलु ये पत्थर द्वारा निर्मेत है गूजरी महल, मानमंदिर, सूरजपुन, तेली का मंदिर, सास बहु का मंदिर, जैपिलास महल, संगराल लायए तानसन की समाधी, मुहमद गौस का मकबरा, रानी लचमी भाई की समाधी, कलावी वीतिका, नगरपाली का संगरालाय चिडिया गयर दाता बंदी छोड़ गुरुद्वारा सूर्मंद ठीक है यहां सबसे जान्दा आपका पूंचा जाता है रानी लच्वी भाई की समाधी कहा है तो आपके याद रखना गौलियर ठीक है अभी कुछ दिन पहले एक जां था तो पता है उसमें एक लड़की पुंच रहीं हो इसमें आया हुआ था आपका लच्वी भाई की समाधी कहा है तो मैंने उससे कई वाइन पेचा बोला कि वो आप कहां बैटे हो तो उसे समझ में नहीं आया कि गॉालियर में बैटी हुई और वो छासी लगा के आई बाद में बाहर निकली तो बोलने लगी तो मैंने बोला कि आपसे इसलिए तो बोल रहा था कि कहां बैटी हुई तो याद रखना है रानी लच्छनिवाई की समाधी जहां वो बैटी थी वहीं रानी लच्छनिवाई की समाधी थी लेकिन फिर भी गलत हो गया ठीक है बात करते हैं लोग और्चा की बारे में किसके और्चा बैदवा नदी के तटपराव इस्तित और्चा की स्थापना सोलह भी सत्तापदी में पुंदेला सासक रुद्ध पिताब ने की थी ओर्षा का सापदी करत होता है गुपदिस्थान पुद्ध दर्सदी इस थल आपके यहां राजा राम महल राय पिडवीन महल चत्रवुज मंदिर लच्मी नारायन मन्दिर हर्दोल महल चंद सेकर आजयत की साध्नास्त रविए पता है आपको हर्दोल महल यहां बहुत ही महत्पूर होता है मुझे जहां तक पता है कि बंद्रिल खन्वेट चोगी साधी होती है थू सबसे पहले जो काइट चपता जो निवंतर वह पहले हरदौन के पास जाता है यहां से यहां इनकी नित्तिनी मानता है लोग ने मानते हैं आगे हम लोग बात करने वाले हैं इंदौर के बारे में किसके इंदौर के बारे में इंदौर इंदौर की होलकर चतियां इस इस्थान पर तीन चतियों का निर्माड हुआ है एक किष्णभाई मित्ती उभी थी 1949 में तुकोजी राव दूती है इनकी मित्ती 1986 सिवाजी राव मित्ती उनकी 1906 में हुई चिताइस्थल पर बनाई गई है लाल बाग पैलिस इंदोर में खान नदीव के तट पर होल कर सासकों द्वारा नेमित कराए गए था राजवाड़ा इंदोर के बीचों बीच इस्तित राजवाड़ा इंदोर के अतीत के वर्भाव का पितिक है 19.20 सदी में राजवाड़ा की निव मलहार मलहार राव खोल करने रखी तुकोजी राव पित्म ने इसका निर्मार कर पूर्ण करवाया तुरह हमारा कौन सा सीवपुरी कौन सा सीवपुरी ग्वालिय रियासत के सिंधिया रजाओं की क्रिस्म काली राजदानी रह चुकी सुपुरी आज भी अपने सुंदर राजव परसादों तथा संग मर्मर सिंद्निर्मित अलंकरित चतियों चत्रियों के द्वारं बिगत राजश्री विरासत की याद दिलाती है यहां आपके दर्शनिय इस्थल है मादवराश्टी उद्यान गुलावी रंग का मादवविला स्पैस साद जोर्ज केसल महिल सांख्या सागर बोट किलब बदेया कुंड वीर तत्या टौपे की विसाल मूर्ती यहां के अन्य इस्थलिय दर्शनिय इस्थल है फिर बात करते हैं भोपाल क्याहरेवी सदी के भोज पाल तत्पस्षाद भोपाल नाम की इस नगर को परमार वंसी राजा भोज ने बसाया था मद्वितेश की राजधानी है यहां के दर्शनिय इस्थल है ताजुल मश्जित, जामा मश्जित लच्वी नारान मंदित, बिड़ला संग्राले सौकत महल सदर मंजिल, भारत बवन इंद्रा गांदी राष्टी उत्मानाव संग्राले राजधी संग्राले गांदी बवन, बन विहार बड़ी और छोटी जील मचली घर इत्यादी, दर्शनिय इस्थल है बात करते हैं गुफाओं के बारे इसके गुफाओं के बारे में गुफाएं तो सबसे पहले उदरगीरी की गुफाएं विदी सा इस्थित उदरगीरी की में बीस गुफाएं हैं आपकी गुफा संख्या एक और बीस आपकी जैन धरम से संबन दित है गुफा नमबत पांच वराह अवतार की विशाल वीदिमा है इसमें इन गुफाओं का समय गुप्तकाल चौतरी से पांच भी सताब्दी का है गुफा संख्या गुफा नमबर एक और तीन की दिशाओं में सैला करेज और एक दिशा में पिस्तर खंडों से बनी है इस्थानी लोग इसे सूरज गुफा कहते हैं गुफा संख्या नमबर उन्नीस को अमरत गुफा भी कहा जाता है इसमें आपको क्या क्या याद रखना कि उद्यगीरी की गुफा है आपकी विदिशा जिले में है गुफा संख्या एक और बीस जो है जैन धरम से सम्मझेत है गुफा नमबर पांच में वारा है आउतार की विशाल पितिमा है इन गुफाओं का समयकाल क्या है समय गुफा काल में गुफा संख्या एक और तीन की विदिशा की दिशाओं में सेलाकृत और एक दिशा में पिस्तर खंड़ों से बनी है इस्थानी लोग इसे सूरज गुफा कहते हैं गुफा संख्या 19 को अमरत गुफा भी कहते हैं फिर हैं आपकी वर्थ हरी की गुफाएं यह आपकी वज्जेन की निकट वर्थ हरी की गुफाएं संख्या 9 है इनका निर्मा राजावर्द, अरीकिन, सम्मान में परमाद सासकों ने बनवाये था, रंगीनचित इन गुफाओं की वेसिस्ता है, तीज़े, फिर बात करते हैं, कौन से, बाग की गुफाएं, बाग, नामा कृस्तान पर बाग नी न दी, धार जिले में, किसमीब बिंद्या इसका काल आपका गुप्तकालीन अर्था पाँचवी सताफ़ी में हैं इनकी तुलना अजंता की गुफाओं से की जाती है खुल गुफ़ा है नो हैं इसमें. जिनमेंसे आपकी चार नश्ठ हो चुकी हैं. 5 सेस जन. गुफ़ा संक्या दो में से 2 में 5 बौददों की मूर्थिया हैं. जिनने इस्थानी ये लोग 5 पाण्डों मांते हैं. इन्हें बौद्चित के प्राद सथा रंग महल भी कहते हैं गुफा नम्मर दो का सबसे फिसिद चित पदम पाड़ी बुद्ध का है इस चित में बुद्ध के मुख पर सौमता है इन गुफाओं पर कीगे चितकारी को फैस को मुराल पेल्टिंग कहा जाता है इस चूने के पलस्तर पर बनी है इन चित्रों को गुजरी महल संग्राले वो भुपाल के राजपुरातत संग्राले में देखा जा सकता है ठीक है बाकी गुफाओं को प्राक्तिक गुफाएं नहीं है बल्कि ये इस्थापत द्वारा पहाड़ी को काट कर बनाई गया है इसलिए इन गुफा कहने के वज़ाए ने रोक कट आर्केटेक्चिर कहना जन्दा सही होगए थे पांड़ों गफाएं पस्काइप पच्मरी में स्थे थे हैं माना जाता है पांड़ों ने यह आग्यादवास विताया सिर्ध उसिए विलोवा गुफाएं कि पांद्विध clin किवी में अवस्तित थे विलुवा की गुफ़ाओं में सेल कृति से फितिमा में और बात करते हैं भी बैट का गुफान I भीम बैटका गुफाएं प्रकतिहासिक कालीन भीम बैटका सेला से हैं जिसकी संख्या 500 के आसपास है भुपाल से 55 किलोमिटर दूर रायसेंजिले में आवस्ते थे याद रखना है भीम बैटका की गुफाएं आपकी कहा है रायसेंजिले में इसकी कोज आपकी वाकड़कर ने की थी यह विसका सबसे बड़ा गुफा समोगे इन गुफाओं को इन इसको भी से दरोहर सूची में 2003 में सामिल किया गया है फिर आती है आपकी मेगेंदनात गुफाएं पार्टनीगाव रायसेंजिले में इस ते दुलब रॉब इन गुफाओं की कोज 2009 में की की थी इन गुफाओं की तो लना भीम बैटका गुफा से की जाती है फिर आपकी संक्राचार की गुफाएं ये आपकी ओकारिसोर खंडमाव जो बस्तित है आदमगड की सेलास है ये आपके होसंगरबाद नगर की निकठे मारा की गुफाएं ये आपकी सिंगरॉली जिले में इस ते बौद्दे कालीन गुफाएं भीतिचित्किडी ये पिसे थे थे ठीक गुम्मट्री में अवस्तितर मुक्तागरी में में इस्तित पिसिद दिगंबर जैन तीज तिस्तल है आपका है सौनागरी दतिया जिले में सौनागरी पिसिद दिगंबर जैन तीज थे पुस्पगरी सौनकक्ष में इस्तित जैन तीज तिस्तल है आपका पीतामरा पीठ दतिया में इस्तित मा बहुलात मुखी पीतामरा पी दर्वार महालसंत दुनी वाले दादा जी की समाधी स्थल है ठीज़ है फिर आपका बावन गजा बढवानी जले में बावन गजा पहाड़ी परभवान आधीनात की 72 फिट उची पितिवां सेवन बेल गोला की बात दूसरी सब से उची पितिवां है फिर आपका नेमा वर य इंद्वों का तीज दिस्थल है रोडिया बढ़नगर इस्थित रोडिया तेजाजी महराज से संबंदी पवितिस्थान है उंकारी सुर्व आग्ति वाले इस स्थान में 12 जोतिलिंगों में से एक जोतिलिंग आपका इस्थित है नद्वदा तवा की संगम पर ओकार मंधा जोतिलिंग को यह मंदिर मंद्यकाली न ब्रम्मड शेली में बनाए है 2005 में पवित्तिनागर भुसित किया गया ओंकारी सोर्व जोतिलिंग मद्वदेश की खंडवाजिले में इस जोतिलिंग को महा ममलेसर बी कहते हैं यहाँ पर महादेयो का मंदिर इस्थे थे थ है आध मंदाता उंकारिसोर में नलवदा नगाट सिद्धनात मंदिर मार्केंडे आस्रम ममलेशोर महादेव सब्त मात मंदिर काजलानी की उभाएं से अन्न दारस्क निये इस तरहें तरहें आपका क्या है भोजपुर बोपाल के निकिट इस तरह बोजपुर अपने बिशाल सिविलिंग के लिए पिस्धे इसकी इस्थाफना राजा भोज नकी थी यह इबिस्धका सबसे बिशाल सिविलिंग है इस मंदिर के पास ही जैनमंदिर इस्धित्य आपकर नोहटा, नोहटा, दमोहो में अवस्तित, नोहटा कभी चंदेलों की राधदानी था, अब यासे मंदिर और जैन मंदिर के अउस्सेसों के लिए विख्या थे, फिर है आपका मंदसोन, या भारत का प्राचीनतम पसूपतीनात मंदिर रिष्टत है, कहां मंदसोन में, या ही एक पसूपतीनात मंदिर, धोरेल पहाडी, बेवा, वरा में इस्ते थे, इसके अलावा पिसे दिसूर मंदिर भी आपका इस्ते थे, चितकूट, यह आपका सतना जिले में है, याद रखना है, चितकूट का कुछ हिस्सा आपका उत्तर पिदेश में पढ़ता है, कुछ यहीं पर बाल उतार लिए थे, वनवास के समय मर्याद पुरुसत्तम, राम यहीं पर महसी, अत्रियो सती, अनसुरिया के अथीति बने थे, कादम गिरी, अनुसरिया, अस्रम हनुमान दारा, जानकी कुन, इस्पेटिक, सिला, भारत कूप, यहीं इस्ते थे, दुजार पां देड़ा लगता है चितकूट में, ठीक है, उज्जयन, उज्जयन आपका छिपरा नदी के तट वरावस्तित है, महाकाली सुमंदे, जंतर मंतर, संदीपनी आसरम, मंगलनात मंदिर, भर्थरी, गुफाय, यहां पर बारो बासों बात कुम्ब का मेला भी लगता है, कहां आ 2005 में पवितिनगर घोशित किया गया उज्जयन को, छिपरा के किनारे महाकाल का एक मात्त, दक्ष्र मुकी मंदिर, यहां पर 12 ज्योति लेंगों, ज्योति लेंग मंदिरों में से एक है, उज्जयन में देव प्रवोधनी एकादसी से कार्थिक पूर्णा तक गधों का मेला भी लगता है, हर सिध्धी देव मंदिर, संतोसी माता मंदिर, वड़े गड़ेश जी मंदिर, 24 खंबा मंदिर, गोपाल मंदिर, गड़ी कालिका देवी, काल भेरो, कालिका देह महल, आदी धार्मी किस्तान आपके उज्जयन में, फिर है आपका भेडा घाट, क्या है, भबूर इसी ने यहीं तपश्या की थी, वंदर कूदनी और चौसट यूगनी, सिप पार्वती मंदिर, जिसमें सिप पार्वती नंदी पर आसीन है, यहीं आपका इस्तिक है, फिर आपका महे सुर्ग, महे सुर्ग में भवानी माता का मंदिर, अहिले सुर्ग, सिवालयम कासी विस्वनाद, मातेंगे सुर्ग, सिवालय आदी दर्शन ये इस्तल हैं, मेहर, सतना से लगवग 40 किलोमीटर दूर इस्तित, मा सार्दा के भव मंदिर के कारण, साल बर तीर थियात्रियों और परेटकों के आकर्षन का केंद रहा है, मेहर, ठीक है, यहां, पन्ना पर, भगवान प्राणनात की नगरी पन्ना को मंदिरों का सहर भी कहा जाता है, अब आपके कुछ, पिरमुख मकवरे हैं और समादियां, क्या है, मकवरे हैं और पिरमुख समादियां, उनके बारे में जान लेते हैं, यह आपकी मकवरा हो गए, समादी और इस्तान, तांसेन का म मखवरा गौालियर में हैं किसमें बनवाई था अखवर ना है मोहमद गोस का मखवरा जेवी आपका गौालियर में है वीजु बावरा की समादी शेंदेरी असूप नगर में होसंग साहें का म empowerment मदू धार में है आपका नगरल भी पेसभबाजी राव की आव सेराम की राजित की समादी ये आपकी सिवपुरी में है रानी दुर्गावती की समादी बरेला जवलपुर में है जहांसी की रानी की समादी ग्वालियर में है नबाव हसन सिद्गी का मकवरा ये आपका भोपाल में है रानी अबंती वाई की समादी मंडला में है आपकी जलकारी की समाधी मंडला में अब्दुल्ला साय चंगल का मकवरा धार में तत्या टोपी की समाधी सिवपुरी से जादा सागर की निकटे मादावरा सिंदिया की समाधी आपकी सिवपुरी में है पीर बुधान का मकवरा यापका सावरा छित सिवपुरी में है बाज बहादुर बादानी रूमती का मकवरा ये सारंगपुर राजगर में है बाल जती साह इवं मस्ताना अली साह की मजारें धमोनी सागर में है काना बाबा की समादी आपकी होसंगाबाद में कुछ हम लोग देखते हैं पुरातात्विक इस्थल मद्विदेश के पुरातात्विक इस्थल आदमगड आदमगड की विश्विख्यात 377 पृत गुफाय है यहां भारतिय पुरातत्य बिभाग द्वारा यहीं पर आर्वी जोसी द्वारा तथा एमडी खरी के नेदेशन में 19611 में उत्खनन कराए गया यहां कि यहां से मद्व पासाड़ी हुएं सब्वता की आउसिस प्राप्त हुए हैं उत्खनन से यहां पर पूर्ड पासाड़ी हुएं वजार हस्त कुठार विदार्नी अंडिल चक्य कुपकरन खोर्ची आदियमें के बारे में याद रखी के पश्चिमी निवार जिले में कस्रावद नगर के दच्चर में नर्वदा नदी के तट पर इस्तित दूद वडी नामक्तीला हैं यहां उत्खनन से दूसरी सताब्दी इसापूर की सब्वता की आउसिस प्राप्त हुए हैं उत्खनन में बौध इस्तूप निवास ग्रय मिर्दभांड की आउसिस प्राप्त हुए हैं रहे आपका इंदगर्ड मंदसोंड जिले में इस्तित महत्पूंट प्राताथवी की स्थाल है इस स्थान से राष्टकूर सासक नक्षट किसासन के अविलेक प्राप्त हुए हैं जिसमें सिर्प इंदिर का निर्मार कौलेख है नवदाटोली खरवॉन के महेस्वर में नवदाटोली इस्तान से ताम पाशार काली इंसभिता के अवसेश प्राप्त हुए हैं ठीक हैं आगे यह आपका पावाया पावाया का प्राचिन नाम पर्मावति था ग्वालियर से 40 मील दूरिष् सिंदू तथा पार्वती नदी के संगम परिस्तित इस इस्थल से विश्णु पितमा सूरिस्तम यक्ष मडी भद्य की पितमा प्राप्त हुए फिर आपका काय था काली संद नदी के किनारे उज्जन इस्थित ताम पासार्ण यूगीन सब्धा के प्रमाग प्राप्ति का मु प्राप्ति के किनारे बसे इस इस्थल को सित्ताम पासार्ण यूगीन सब्धा के प्रमाड प्राप्त में उत्खना निसका है ऐसार वह नर्जी ने उननी सो पच्पन चपन में करवाया था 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 तरहें आपका ग्यासपूर क्या है ग्यारसपूर सांची से लगवक 56 किलो सुला तोरण पिसित इसमारक एरन सागर जलेश के एरन से ताम पासार्ण कालीन सब्धता के साथ इभारत में सतीपिता के साक्षवी प्राप्त हुए हैं याद रखना नोट जटकरा खजुराओ खलगाट धार पोतनगर खरवोन निन्नोर गाउं से और जूना येरवास ता सतना विलावली देवास मनोटी मोडी मंसौन आदिप्रमोग पुरातात्री की स्थले हैं कुछ महत्पूर्ण बिंदु दिये गए उनके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं क्या है महत्पूर्ण बिंदु मत्विदेश में पर्याटन इस्थलों का विकास करने की द्रिश जिले में आता था असीरगर का किला पूर में खंडवा जिले में आता था लेकिन बुरहानपूर अलग जिला बनने से अभिया जिला बुरहानपूर में आने लगाए असीरगर का किला अकबर की विजय अभियान का अंतिम विजय अभियान था सौन गिरी कि जैन मंदिर जैन मंदिर जवलपुर, भूमरा कसिम मंदिर सतना, नचना कुठार का पारवत्ती मंदिर, पन्ना तथा खोई मंदिर सतना में, इसके इलावा उदैगरी की उपाएं बाबाग की गुप्तकाली, इस्थापत कला की नमूने भी यहां हैं। मदपदेश के सिवपुरी में सिंदिया बंस के दो ब्यक्ति महरानिस सांक्राजे सिंदिया और महराजा मादावराव सिंदिया की समाधियां बनी हुई हैं। के लिए आकर्शन का क्यंद भी है जवलपुर में रूपनात रमनीय इस्थल प्राचीन समय में यह एक तीर्थ इस्थल था जहां राम लच्मर सीता किन नाम तीन सरूबर थे होसंगाबाद होसंगा के बाद के पास आदमगुड पुरा इस्थल पर उत्खननकार भालतिय पुरा त्विभाग द्वारा स्री आरवी जोसी तथा स्री एमडी खरी के निजदेशन में 1961 में पैरम कराए गया जबकि डॉक्टर एच भी तिवेदी के निजदेशन में आवरा महेस्मती चैदी जनपत की रादधानी रही है मत्विदेश के होसंगाबाद जिले में स्थित हत नौरा एक पुरातात्वी भूभागे पुरातात्वी खुदायर के फलसरूप यहां से मानो कोपडी के कंगाल पराप्त हुआ जो पूरा पासाण काल की सूचना देता है और रही धितात्वारा असोग के सासनकाल में कराए गया तो दतिया में 17 किलोमीटर दतिया से 17 किलोमीटर दूर की इस्थित उन्नाव में इस्थित बाला सरी का नामकिस्थान है बाला जी का जो प्राचीन काल से ही बाला जी के नाम से जाना जाता है यहाँ पर भगवान भासकर का विसाल मंदिर जो पुस्पा वली नदी के तट पर बसा है नर्बदा नदी के किनारे मंडला जिले में परुसराम ने अपना आफसरम बनाये था मद्पिदेश के बैतूल जिले के ग्राम बहन सदेही में प्राचीन से मंदिर जो तेरेवी सदी चौदेवी सदी में का है कनहरगड का दुप दच्टिया जिले में सिंदू नदी के तट पर बनाये इसको सेवडा के महराजा पिथवी सिंग ने बनवाये था मद्पिदेश के सिपूरी जिले में कुपिदेश की पहली परयाटक नगरी होने का गौरोप प्राप्त है सिपुरी में मादा और राष्टिय उद्यान भी आपका है मद्विदेश की जीवन रेका नर्वदा नदी पर बंदर कूधनी नामक एक पिसिद दर्शनी एस्तले जो जबलपुर के निकट बेडा घाट में इस्ते थे यहाँ पर नर्वदा नदी उची पाड़ियों के मद्द एक सकरी धारा के रूम में बहती है सिंधिया राजवन्स की राध्धानी रही ग्वालियर नगरी की स्थापर सिंधिया सासक महादी जी सिंधिया ने की थी होलकर राजवन्स के संस्थापक मलवार राव होलकर ने इंदोर का नाम मलवार नगरी रखा था खान नदीर के तटपरिस्तित लालबाग पेलिस का निर्वान कर होलकर सासक तुकोजी राओ होलकर दुत्तिये ने अठावी सदी में मिश्टर हारवे के सहयोग से सुरूप कराये था जिसे 1921 में तुकोजी तितिये ने पूर्ण करवाये मदपधेश के इंदौर नगर में गड़पती की पीसाली पीतिमा है कि सबसे बड़ी गड़ेश भीतियों मानी जाती है मंदिरों के सहर के नाम से जाने वाले सहर उज्जन में वो बाल मंदिर माहाकाल मंदिर के बाद दूसरा पीसिद्ध मंदर है इस मंदिर का निर्मार महराजा दोलत राव सिंदिया की महरानी बाईजा बाईज सिंदे ने कराये था बोपाल की पिसित जामा मस्जित का निर्मार 1837 में कुदू सिया बेगम ने कराये था यह मस्जित दिल्ली के जर्मा मस्जित के बाद देश की दूसरी सबसे बड़ी मस्जित है मांडू में दिल्ली दर्वाजा इस्तित है यह मांडू का मुक्त दर्वाजा है माना जाता है कि मुगल सासक अकवर ने इस दर्वाजिय में सिमान्डू में फिर्वेश किया था तरह आपका नेमा और को मद्पिदे सासन ने परेटक इस्तल गोसित किया है नेमा और नर्वदा का नाभी इस्तल है मद्पिदेश के उज्जेन में महाकाल परिशार इस्तित भाग चंद सेकन मंदिर दुनिया का एक मात्य सा मंदिर जिसमें तट साल पट साल में एक बार स्रिफ जिसके पट साल में एक बार स्रिफ 24 गन टेक लिए नांग पंचिवी के आउसर पर खुलते हैं तो ये था हमारा 27 वा चेप्टर परेटन एवं पुरातात्विक इस्थर आंगे हम लोग बात करेंगे इतिहासिक परीदेश के बारे में मद्धिपदेश के परिपेक्च में ठीक है नमस्का साथियो तो चली हम लोग बात कर रहे थे मद्धिपदेश सामान गयान के बारे में इसमें हम लोगोंने last lecture में बात की थी मद्ध्विदेश की परिपेक्च में परेटन एव पुराताथ भी इस्थलों के बारे में हम लोगोंने चर्चा की थी याद रखे आपके जितने भी मद्ध्विदेश से संबंदी सामानिग्यान के चेप्टर कतम हुए वे सबी मद्पिदेश सामान गयान के नाम से जुअप्री फिले लिश्ट बनाई हुई है उसी में पड़े हुए है करम से इसमें बात करें हैं हुम लोग से दिजुी के दुए Sandi परिवेट्च में मद्पिदेश के तिहाज का प्यारम पासाण यूग से माना जाता है विकास की आवासकताओं को दृष्टी में रखते हुए विद्वानों ने पासाण यूग को तीन भागों में विवाजित किया है पूर पासाण यूग मद्पासाण यूग मद्पिदेश के विविन इस थानों से इन तीनों काल से सम्मधित ओजार हमें प्राप्त हुए हैं बात करते हैं हम लोग पूर पासाण यूग के बारे में इस यूग के विश जिस वजार बिना बेंट अत्पल लकडी के बेंट वाले हर्ष्ट कुठार के अत्रिक्त खुर्चनी मुश्टी कुठार क्रोड मद्विदेश के विविन निस्थलों से मैं मिले हुए पूर पासाड युगी निस्थल नर्वदा घाटी, चम्बल घाटी, बैतवा घाटी, सोनार घाटी, सोन घाटी, भीम बैटका के गुफाओं में पाये गए जितने भी पूर पासाड़े के आके वजार रहे हैं, जिए आपके नर्वदा गाटी, चंबल गाटी, बैतवा गाटी, सौनार गाटी, सौन गाटी, भीम बैटका क्यों कोफाओं में पाए गए हौसंगाबाद और नर्सिंगपूर के वीच नर्वदा गाटी, जीवास में प्राप्ती के कारण फिसद्ध है, नर्सिंगपूर देव कछार, बर्मान गाट, उपरी नर्वदा के अमरकंटक से हर्दा के मद्द, एवं जवलपूर भेडरा गाट से इस्तंधारी पस्मों के जीवास में प्राप्त हुए, नर्सिंगपूर की निकट हत नौरा से नवीन खोज के तहित एक खोपड़ी का जीवास मिलाए में, भीमबेट का एवं रीवा चित से छुरी एवं चैनी मिली है, सौन गाटी के चित में निसार अहमद ने अनेक इस्तलों से पूर पासार काल पराप्त किये हैं, मालवा चित में चंबल की सहाय सिक, सहाय कि नदी जो सेवना नदी की खोज में मद सोर तथा नाहरकर नामक इस्तानों से पूर पासार यवगेन ऑज़ार भी पराप्त हुए हैं, बात करते हैं मद पासार यवग के बारे में, ये सियोग में आपके जैस् चट, कौायर्ट, फिलेंट, आदी, उचकोटी के पत्त्रों से बने ओजारों में, खुर्चनिया, नौप, एवं बेधनी पिरमुक हैं, एओजार मत्विदिश में नर्वदा, चंबल, बैतवा, इनकी सायक नदियों की घाटियों में पाई गए, इसके अतरिक्त, जबलपू मत्वासाण योगीन इस्थलों की बात करें मत्विदेश में, तो काय था, वो जैन में ही आपका, सिंदु नदी घाटी के तटपर, बाराव मिहीर की जनम इस्थली है, एरन, सागर में ही, प्रयाचेन नाम, एरी कीन है, भानुगुप्त का अभिलेक मिलाए है, नौदा प्रज्थे तथा विदेशियों के आपरवास के साक्ष तराप्थ हुए है, यहां से हमें, नांगदा उज्जें, चंबल तटपर, माइक्रो लिथस के साक्ष मिले है, खेडी नामा होसंगाबाद में, पंद्रह सो इस्थी इसभी पूर्व के, इसापूर्व के साक्ष मिल आदमगर से पालतू जानवर की हड्डियां बड़ी मात्रा में मिली हैं, कहां से आदमगर से, याद रखे, पूंच लेता है भीम बैटका की गुफाएं, कहा हैं तो रायसेन में, इसी तरह के आपको प्वेंट याद रखना है, उज्जें, नांगदा कहा है, उज्जें मे इसे बने सल्क, क्रोड, फलक, बेदनी, समलंब, तिकोने, अर्द, चंद्रा का लगुरूपता, बाले वजाल, मद्विदेश में पूर्वी निवाड, सहिडोल, मंदसौर, होसंगाबाद, उज्जें जवलपूर, इंदौर, पन्ना धार विदीसा, इत्यादी जिलों से हम में प्राक्तुय है, आदमगर, होसंगाबाद, से इस योग की सीप से बनी बस्तुय मिली हमें, जिसकी तिती लगबग पचपन सो इसापूर है, फिरा आती हम लोग नव पासाड़े हुए, इस योग की प्रमुक होजा, सेल्ट, कुलाडी, बसूला आदी थे, फॉलिजडा रूप में मद्पिदेश के सागर, एरण, गडी, मोरिला, जबलपूर, मुनई, कुन्नम, बूरी, चैनका, दमुव, हटा, होसंगाबाद, छतरपो, जतकारा, जिलों में पाए गैस, इस काल के ओजा, इस योग में मनुसने किरसी पसुबालन, मिनतभांड बनान, वस्त नि ख़वाता के आऊसेज प्राट नहीं हुए, मद्पिदेश में हरपवाека सबवता के आऊसेज प्राट नहीं हुए, इस पॉइंट को दिमाग में रख लीजे। परन्तु हडपा सब्धा के बाद ताम पासाड एव के आउसेस मालवाचित के नांगदा, नवदा टोली, कायथा, आवरा, एरन, फेसनगर अधी से प्राप्त हुएं आवरा आपका मंदसोर में ताम पासाड से लेकर गुफ्थ काल तक के यहां से सापच मिले हैं डंग वाला उज्जन में ताम पासाड बस्ती है, नवदा टोली एवं महेसर के आउसेस 1660 इसापूर्व से 1440 इसापूर्व तक एरन के आउसिस 2000 इसापूर्व से 700 इसापूर्व तक, बेशनगर के आउसिस 1100 इसापूर्व से 900 इसापूर्व तक, कायथा के आउसिस 2015 इसापूर्व से 1380 इसापूर्व के इस तरी ये प्रमार उपलब्द कराते हैं कायथा से मोटे और मजबूत ब्राउन स्लिफ्ट बियर नामक मिद्भांड पाए गए मालबा के मिद्भांड हलके पीले एवं नारंगी रंके जिन में काले और गहरे भूरे रंग से चितकारी है श्री वाकड कर द्वारां चम्बल सेवना रेतम छोटी काली संद्र पारवती बैतवा गंबीर आदी नदियों से किये गए खोज में बावन फिफ्टी टू ऐसे स्थल पराप्त हुए हैं जहां ताम पासांड इवेंड सब्ता से संबंदित मिद्भांड लगू पासांड और बात करते हैं परमकष्ण करता और स्थलों के बारे में ऐसे में इसके खोज करता थे कि सूप वेकर हतनोरा आपका होसंगाबाद नरगधा घहाटी के पास नरम देव सिस मानों की कॉपडि यहां से मिलें हेजीडी संकारिया और मेट अर्वण यहां के खोज करता थी मंद सौर क्या है मंद सौर चंबल गाटी उपकरण यहां से मिलें यहां के खोज करता थी प्रोफेसर वाक्याड कर, भीम बैट का नर्वदा गाटी, बिलेड उपकरण यहां से मिले, बीवी मिसराया, आदमगड, सेलासय और संगवाद, यह 25,000 लगू पासाड उपकरण मिले यहां से, इसके खोज करता थे, आरवी जोसी, कौन थे, आरवी जोसी, अब बात कर ले थ कि कुछ, उत्रोत्तर भाग, ग्वालीर भिंड मुरेना, में लोह यूग के दूसर, घोतक दूसर, चित्रत मेंडवांड के आउसिस पाए गए, जो लगबाग, 1000 इसा पूरुप के थे, ठीक है, बात करते हैं लोग, महापासाड यूग, किसके, महापासाड यूग के बारे हैं, फिर आता है हमारा बैदिक यूँ, मद्विदेश से सम्मंदित किसी भी इतिहासिक तत्य का समावेश रिगवेश से नहीं मिलता है, मद्विदेश के सम्मंदित किसी भी इतिहासिक तत्य का समावेश आपका रिगवेश से में नहीं मिलता है, उत्तर बैदिक काल में को रिख बैद में कोई भी ऐसा इतिहासिक तत्व नहीं है जो मद्विदेश से संबंदित हो लेकिन उत्तर बैदिक काल में कुछ अनार लोग थे जो जाती थी निसाथ जाती इसका बर्डन एत्रे बरंबर में उल्लेख है जो मद्विदेश के घने जंगलों में निवास करते थे बात करते हैं लोग महाकापकाल के बारे में कारूस बंस इसके संस्थापक थे मनू पुरुस पुत्त कारूस छेत था इनका वगेलखन चंद बंस एल समराज संस्थापक थे सौम या चंद महराजा यायाती ने चंद समराज चे पांच पुत्रों में बांटा था एक्छ शाकू कोई पुत्त डंदक का राज मदपिदेश के दच्छिनचेत में पर था, जो बाद में डंदकारण कहला है रामार्ण के राम बनवास की समय, जिस डंदक बन में रहे वह चत्थीसगर राज के वस्तर जिले का दंदकारण चेत ही था, फिर आपका हे हर बन समराज इसके संस्थापक्ति यदूपुत्त हे है, राजानी थीन की महेस, मती, महेस और धाल, मदपिदेश में हेर बन सी राजा कीर्टी बीर ने लंका नरेस रावण को परास्त किया था, ये भी कई बार पूछ लिया है, मदपिदेश के हे हर बन सी राजा कीर्टी बीर ने लंका नरेस्त रावन को तराष्ट किया था हेर बंसिय राजा महिस्म ने नर्बदा नदी के तड़ पर महिस्मती नामप नगर वसाया था महाकाब काल में यादव बंसिय राजा मधू का उलेक मिलता है महाबारत यूद में पांडवों की तरफ से भाग लेने वाले मत्विदेश के राज वत्स, चेदी, कारूस, दरसार्ड, मत्स, बर्तमार भगिलकन, बुंदेलकन का छित्ता है महाभारत योत में कौर्वों की तरब से भाग लेने वाले राज्यों में महिस्मती, अवंती, भोज, अंधक, नेसद, बिर्शनी, आदी थे परुस्तराम राजा जगदगनी के पुत्थ थे जिनके नापपर जाना पाओ महू है निसाद जाती का राज सत्पुड़ाव विध्यांचल के जंगलों में था सत्थुगन फिरूराम के छोटे भाई के पुत्थ सम्भूत गाती का सासन विदीशा राजधानी कुसावती पर था जंसरोती है कि मद्धपदेश के पन्ना राजी की निव भगवान राम के पुत्थ कुस के बंसजों ने रखी थी पिर आते हम लोग महाजनपत पर किसके महाजनपत पर महाजनपत, छटी सदी इसापूर में भारत की 16 जनपतों में महाजनपतों में से चैदी और अवंती मद्धपदेश में थे 16 महाजनपतों में से कौन-कोन से मतविदेश में थे? एक आपका चैदी, दूसरा अवन्ती. अवन्ती जनपत दो प्रांतों में विवख्त था, एक उत्तरी जनपत की राधानी आपकी उज्जनी थी, और दश्री जनपत की राधानी आपकी महिसमती थी. तो पूछेगा उत्तरी जनपत की महा जनपत की रातानी क्या थी उज्जनी दच्छडी जनपत की महिस्मती। चनपिरगोर और पालक अवंती के पिसिद्ध सासक बहुत दिकाल से सम्मझ लेते हैं। बहुत दो जन गिरन्थों के इनसर अवंती के अन्न दो पिसिद्ध नगर कुररगर उस्तदर्शनपुर थे। अवंती पिदेश बहुत धर्म का एक सो पिसिद्ध देख लेता है। हम लोग पहुंचते हैं अब मौर एवांस पर किस पर मौर योक्षी। मौर में असोख विदीसा की महादेवी से नों ने विवाय किया। साची के स्टूप का निर्मान करवाए असोख ने। वेश्ट टेकरि उजयन का निर्मान कराया। असोख मौर राजा बनने के पूर अवंती नामक चक प्रांथ का प्रांथ पती था। बॉद्ध गरंद दीव बंस के अनुसार हायान के अनुसार असोक ने 84,000 इस्तूपों का निर्मान करवाया है असोक के दो अविलेक मद्धेस में रूपनात जवलपूर गुर्जय दतिया से मिलता है असोक ने अबंती महाजनपत जीत कर उसे मौर समराज में मिला लियत ऐसा बुद्ध गोस ने सामन्त पासा दीका में उलेक किया है परन्तु असोक द्वारा अविल्ती बेजय का अनुक किसी गरंद में उल्लेक नहीं है सांची के मतपूर सांची के मतपूर अब्लेक में असुब के द्वारा आधोनीक विदीशा सुनारी सत्धारा भोजप्र अधेर में भी अनेक इस्तूबों का निर्माण कराए। कि सांची गेतरिक इस्तूपों के अव सेस खोज में प्राप्त हुए हैं सतना में भरभूत का निर्माड इस्तूप का निर्माड असुग नहीं करवाया था असुग के बाद आता है सुंग बंस कौन सा सुंग बंस हरश्चरित तथा पुराणों के नुसार 184 से 185 इसापूर में के सुंग बंस के संताफ़ पुस्प मितने इवराज अगनी मित को पूर्वी मालवा की राध्धानी बिदीशा का सासन बना कर भेजा था संग काल में पुस्प मित संग ने विदीशा को अपनी राध्धानी बनाया था सांची इस्थू के तोरन द्वार का किसने बनाया था संग पुस्प मित संग ने ठीक है एक पूच लेता है सांची किस्थू के तोरन द्वार का किसने बनाया है पुस्प मित संग ने बात करते हैं सादवाहनों के बारे में, कौन से? सादवाहन काल, सादवाहनों का उलेक साची स्थूब में मिलता है, नावांकित सिक्के वजयन देवास हो संगावाद, जबलपुर, भेडागाट दिपुरी से मिलते हैं, जबकि वर्सिष्टी पुत्थ पुल्गा मावीं, 130-155 के सिक्के भेलसा अत्वाद देवास से पराप्त होते हैं, अंतिम सादवान सादवान सादवाद यग स्री साथ कर करनी के सिक्के आपके वजयन देवास हो संगावाद, जबलपुर से मिलते हैं, फिर है हमारे हिंद यवन, हिंडो-ग्रीक आकमर, हिंद युनानी सासकों में सबसे अधिक विख्याते मिनांडर, इनका करकाल क्या रहा है, 165 इसापुर से 145 इसापुर्त, मद्विदेश के किवालागाट से मिनांडर के सिक्के मिले हैं, रॉमदेश के कुछ सिक्के भी मंसोर, आवरा से प्राफ्त हुए हैं, फिर आता है आपका सकराज, उजयने सकराज, उजयनी का सकराज, कार दममक बंस, इसके सज्था पक्ते, चष्टन या ये सो मिती,ेजने सच्के आपके उ स्पूरी से प्राफ्ट हुए हैं सक्षट तकों काउलेक उज्यन से मिला है फिरमुक राजा थे रुद्धामन संस्कित का भिद्वान गिर्णाल संस्किती संस्कित अभिलेक से कि अंतिम्राजा रोदिसेंट दिये को चंदकुप्त विक्रमादितने मारा था कुसांड काल सहडोल से कनिस्क और होविस्क के सिक्के तथा वासुदे के ताम सिक्के तेवर जबलपुर से प्राप्त हुए बेडागाट जबलपुर से कुसांड कालीन बहुत पित्माय तथा मोर्ती लेग प्राप्त हुए कोसाड सासक विर्म करफीसिस का एक सिक्का में विदीसा से भी मिलाए कोसाड कालीन अभी लेखों में बास्क, बास्पिस, वास्क, वासी सिस्क का सांची अभी लेख तथाओ जवलपुर के भेडागार से पराप्त दो मूर्ती लेख पराप्त हुएंगे फिर आता है अपका उजजनी के विक्रमादित, कौन उजजनी के विक्रमादित विक्रमादित का एक परमादर्स राजा की रूम में पिछले थे वेताल 25 और सिंगासन 32 इनके पिरमु अनुपम उधार है औज्जन की राजा विक्रमादित ने 58 इसापूर में विक्रम संबत चलाए है कौँ सा? 58 इसापूर में विक्रम संबत फिर आता है आपका नागवज दूसरी सिताबदी के अंतिम चरन में वरस नाग ने बिदीशा ग्वालिय छेते में नागवन्स की स्थापना की जंद गुप्त समराट समुद्द गुप्त के इलावाद इस्थमलेक में नांगमंस का कि अन्तिम सासक गड़पती नाम का नाम आया है नांगमंस के अधिकांसिक के पवाया प्राचीन पदमामती से मैं प्राप्त हुए हैं समुद्द गुप्त द्वारा मंदिप देश के अधिकांश भाग तथा नर्वदा नदी की उत्री सीमा तक अपना राज इस्थावित करने की पुष्टी बं नाला ओसकॉर से प्राप्त समुद्द गुप्त के शिक्कोंसे होती है काच काच को कुछ इतिहास कर समुद्ध का भाई या समुद्ध गुप्त का दूसरा नाम मानते हैं समुद्ध गुप्त ने मद्विदिस से यूँकर दच्चन पर आकमन किया उसने नो गड़ राज्यों अभीर, संकानिक, खरफरिक, काग, मालाव, आदी को जीता जो मद्विदिस में थे एरन सागर से समुद्ध गुप्त के प्रांथपती भानुप्त का अबलेक करात हुए जो गोपराच की विद्वा की सती होने का पित्थम अबलेक है सती होने का पित्थम अबलेक आपका एरन सागर से मिलाए एरन अबलेक समुद्ध गुप्त से संबंदी थे किया अनुसार एरन सो भोग नगर की नाम से भी पिसिद्ध था समुद्ध चंदगुप्त बिरक्रमादित ने सक राजा रूप सिंग कुमार कर और जयन ही को दूसरी राध्धानी बनाई थी अपनी गुप्त सासक्स समुद गुप्त साथ सर्थ रामगुप्त के सिंग तथा गरोड पिकार के तामे किसिक के एरण तथा बीलीशा से हमें मिले हैं उदैगिरी पहाडी उदैगिरी पहाडी गुफा में उतक्रेन चंदगुप्त दुतिये के संदी विग्रही वीजिसेन के अभिलेक मद्विदेश के गुप्त सप्ता के स्वष्ट साख्षें गुप्त संबत तेहरान में चारसो बारे से तेरह इसवी का एक अभिलेक सांची के इस्तूप से मिला है इसमें चंदगुप्त दुतिये के करमचारी आमक देव द्वारा काकनाद बोट सांची के महाविहार को आरसंग को दान देने का उल्लिक किया गया इसमें इसकंद गुप्त के बिन्द पिदेश पर प्रभाव को सोपिया तीवा से प्राप्त इस्तंब लेग दर्शाता है तीवा का व्यष्ण मंदिर उदैगिरी की गुफाओं बबात की गुफाओं का चित्रन गुप्तकाल में हुआ था प्रादता है आपका वकातक बंस कौंसा वकातक बंस संस्ता पक्कूंता इसका दिन्द सकती है इसकी इरादानी थी पुरी का संभव का विदीशा वस से गुल्लू पिरमुक राजा हुए प्रवरसेन पितम चार अस्वमिक यग करवा इसने प्रवंसा दुतिये सेतु बंद प्राक्रित भासा की रचना कीशने सरव सेन गाथा सब्त सती हरी विजय की रचना कीशने फिवरसेन दुतिये के बाहरे दान पत्रों में से कुछ मद्वदेश की छिदवाड़ा सीवनी वेत्तूल बालागाट तथा इंदौर जिलों में प्राप्त हुए नरेन सेन के उत्त 12 वकाटक बंस को अउनत दसा में से उत्करठन इस्तिती में लाने का उल्ले किया गया है आपका ओली करबंस कौन सा ओली करबंस मंदसोर इसके संस्थापकते जयवर्थन गुप्त समराजि के विश्तार चोथी सतापती का उत्राथ के समय दस पोर मंदसोर में मालुओं की एक साखा ओली करबंस की इस्थापना गया है मंदसोर सिलालिक के अनुसार यसोद धर्मन ग्यानिंद सौने जानिंद नारा धीपती राजादीराज परमेस और आधीवपादियां धारन की थी पिर आपका मोकरी बन्स मंदसोर इसका संस्थापक था यसोद बर्मन हूनों को हराया था इसने मद्विदेश के पूर्व निवार जिले में असीरण के किले से महराजादीराज सरव बर्मन का एक ताम मोहर लेक प्राप्तुगाए में इस लेक की प्राप्ती से कुछ बिद्वानों का यहमत है कि मुखरियों के समराज का पूर्व निवार जिले तक बिस्तार था फिर आते हैं आपके राश्टकूट बंस साथवी से दसवी सताब्धी के तक राश्टकूट बंस की दो साखाय राज मद्विदेश के कुछ भागों पर थी मद्विदेश में राश्टकूट बंस राजबंस की पहली साखा साथवी से आठवी सदी तक बैतूल अमराबती छित पर राज करती थी राश्टकूर्ट राजबंस की पहली साखा चार ग्यात राजा थे इसमें कौन को से दोगराज, गोविंद राज, स्वामिक राज और नन्न राज युद्धासोर राश्ट कूट राजबंस की दूसरी साखा मानने केट में राज़ कलती थी दूसरी साखा के संस्था पकते दंती दुर्ग 733 सिली है दंती दुर्ग ने अपनी बिदरहब जागीर अविस्तार कलते हुए उज्यनी के गुर्जर साथकों को पराजित किया तथ हम बिजय के उपलक्ष में या हेरन गरब दान किया मालबा पर अधिका सुरक्षित रखने के लिए राश्ट कूट सासक किष्ण दुथी है गुर्जर पितिहार सासक भोज ने योद करना राज़्या भोज से योद करना पड़ा था राश्ट कूट वन्स के सासकों के अंतिम समय में इस वन्स का प्रभाव उत्तर की और बढ़ गया था क्योंकि अंतिम सासक किष्ण तितिय का नाम छिदवाड़ा जले की नील कंटी सिलालेक से में भी आता है तथा इसी की पिसस्ती से युक्तेव सिलालेक मद्विदेश को उत्तरी सीमा पर मेहर की पश्चिंप में लगबग बारे मील दूर जुरा नामक ग्राम से प्राप्त हुए राष्टकूट राजवंस के अन्न राजा गोल हवदेव कवलेक लगबग बारेवी सिताबदी में बहुरी बंद इस्थान में स्थित जैनमूर्थी लेक से फिराप्त हुए है फिराप्त है हमारा गुरजर पितिहार बंस गुर्जर पितिहार बंस 730 इसवी के लगबग उज्जैनी में नांगवट पित्थम द्वारा गुर्जर पितिहार राजवंस की स्थापना की गई जैन्ड गेंद कूवले माला एवं हरी बंस पुरान के इनका गुर्जर वक्स राज का सासन मालबा पल था नांगवक्ट दुतिये को कन्नोष्ट में गुर्जर पितिहार समराज का संस्थापना का जाता है वह उज्जैन के गुर्जर पितिहार बंस का चौथा सासकता दौलतपूर अबलेक में मेहर भोच किया प्रभास सेन प्युक से सासनस चर्थोर्थ मंदिग गुर्जर के अबलेक में आदी वराय तथा सागर ताल पिसस्ती में मेहर आदी उपादियों से मंडिक किया गया गुर्जर पितिहार बंस के महां सासक मेहर भोच 836-885 इसभी ने अपने राज को संगठित करते हुए बुंदे लिफंड़ पर पुना अदीकार कर लिया मद्विदिस में मेहर भोच के दो अबलेक गुआलियर से एक अबलेक आपका गुआलियर जले की सागर ताल से मिला है वो लेक नहीं है कि अबलेक गुआलियर के स्थानिय पिससन तथा ब्यापार सेणियों पर पिकाहष डालते हैं गुर्जर पितियार समराज की पतन के पश्चात मद्विदिस से सम्मनी तीन सामन्तों में कि उनसा तिप्पुरी की कल्चुरी मालवा की परमार और बुंदेलखंड की चंदेल ने स्वयम को सुतंत कर लिया तो बात करते हैं हम लोग चंदेलवंस बुंदेलखंड और जिजाग भुक्ति पिदिस इसके संथापक थे चंदेलवंस की नन्नोक 831 इसके पिरमुक राजा हुए यसो बर्मन खजराहों में विश्नु मंदिर का निर्मान कराया किसने यसो बर्मन ने फिर हुगा धंग ये खजराहों के मंदिर का निर्मान कराया फिर विद्ध्या धरमंदिर याका गजनवी को भगाया इसने पहर लक्देव ये अंतिम राजा था धंगे के राजिकाल में खजराहो के दो सेश्टतम मंदिरों फारसुनात और विसुनात का निर्माड कराया तो याद रगना सबसे पेज़े तो आप चंदेल बंस का संस्थावा कुन था नन्नो इसमें जो राजा हुए उनसे संबंदी जुकार हुए उनको याद रखता है जैसी एसो बर्मन ने खजराहो में विश्णु मंदिर का निर्माड करवाई था बहुत ही मत हुने धंग ने खजराहो में मंदरों का निर्माड करवाई गंड़ देवन आपका चित्त गुप्त का मंदिर बनवाय था फिर आता है आपका परमारवंस धार इसके संस्था पक्ति उपेंद किष्ण राज पिर्मुक राजा हुआ इसमें मौंज सिंदूराज राजा भोच राजा भोच के बारे में सबसे महत्मू परमारवंस का सबसे महान सासक था है भोच ताल भोपाल भोचपूर सिबलिन भोच साला धार का निर्माता तथा 23 गरंट लेखे इसमें राजा भोच ने राजा भोच कलंबा तलवार का धनी था भोच पिथम के राजकाल के 11 अबले ओज्जेन देपालपूर धार भैट्रमा भोच पूर तथा महंदी से प्राप्त हुए है धार पिशस्ती से ग्यात होता है कि भोच ने तिपूरी के कल्चुरी सासर गांगे देओ को पराजित किया था चिरवाब लेक से पता चलता है कि चित्थकूट का दुरुग भोच का अधीन था भोच का राजी चित्रोड, वांसकड, डूरंगरपूर, भेलसा खांदेश, कौंकड गोदाबदी तट गाटी के उत्रिभाग तब विस्तित था इस विसाल राजी की राध्धानी थी धारा नंगई, आधनिक नामें इसका धाल, भोच के उत्तरादीकारी जैसिंग पित्थम का एक ताम पत्य, जो धार के विक्रम संबत 1112 में पिछलित किया गया था मंधाता से प्राप्ट हुआ, इसमें अम्रेशो और मंदिर इस्तित पट्ट साला में निवास कर रहे ब्रहणों के लिए एक ग्राम देने का वो लेक किया गया है नागाई अबलेक से प्राप्ट जानकारी के अर्शा चालुक नरेश सौमिस्वर दुतिये ने भोज की रातानी धारा नंगरी पर आकमर किया जिसमें राजा भोज पराजित हुआ था बात करते हैं, तॉमर बंस, कौन सा? तॉमर बंस इसके तॉमर बंस के संस्तापक थे आपके बीर सिंग देव, इसकी राधनी थी ग्वालियर, फिरमुक राजा हुए मान सिंग और बिक्रमादी डूरंग सिंग के सासंकाल में ग्वालियर के किले की देवारों पर जेन पितिमाय उतकीन की गएं, जो उनके द्वारां जेन धरम को फेसर देने का साक्ष पिस्तुत करता हैं, तॉमर बंस का सबसे पितापी राजा हुए मान सिंग, 1486-1573 इसभी तक रहा, जैसे दिल्ली के बहलो लोध़ी, सिकंदर लोधी, इबराहेम लोधी से योध करना पड़ा, राजा मान सिंग ने मेगनैनी के लिए गूज़री महल का निर्मार करवाया था, संगीत के प्रमुक गरन्द मान कोतुखल की रचना की, याद रखना, गूज़री महल का निर्मार आपके मान ने करवाई था और मान कोतुहल की रचना भी आपके मान सिंग नहीं करवाई थी 1570 में इब्राहिम लोदी ने ग्वाडियर का किला जीता इसी उत में आपका मान सिंग की मित्ति होगी फिर आपका तिपूरी का कल्चुरी बंस तिपूरी साका के कल्चुरी बंस का संस्ता भक्ता वाम राज देव इसकी रादधानी थी तेवर तिपूरी फिरमुक राजा हुए इसमें गांगे देव त्रिलंगादी पत्ती लच्मी करण कल्चुरी की फ्राचीन रादधानी महिसमती थी जिसका संस्ता भक्ता किश्न राज उसके चांदी के सिक्के वेशनागर तेवर तथा पत्तन से पराप्त हुए गांगे देव के उत्तरादिकारी उसके पुत्त करण की लगातार सैनिको खलबतियों के कारण उसे हिंदू न में मद्विदिश के प्रिमुख राज बंस और उनका चित ठीक है यह याद रखना है कारूस बंस यह आपका बगेल खंड था इनका चित चंद बंस एल सम्राज बगेल खंड से बुंदेल खंड था इनका चित था यादो बंस चंबल बैदबाग कैन नदियों कब मद्भू भाग था इनका चित सुंग बंस बिदिशा वेशनगर काल दमग बंस सकों काउप बंस ए उज्जन था इनका नाग बंस बिदिशा ग्वालियत बोधी बंस जबलपुर्ति पुरी या थेवन मग बंस भगेलकंड आभीर बंस अहीर वाड़ा बिदिशा जांसिंग वकाटक वंस बिंद पिदिश, ओलियर वंस दसपुर मंदसों, मोक्री वंस मालवा, दसपुर मंदसों, परी ब्राज्यक वंस बुंदिल कन्द, फिर उचकल्ब राज वंस इसका अंचहरा सतना, सेल वंस आपका महाकोसल, पांडव वंस मेकाल्व पुदिश अमरकंटक, गुजर्थिय अब बात करते हैं लोग मद्दकाल में, अब आते हैं मद्दकाल में, मद्दकाल को देखते हैं हम लोग, मद्दपिदेश के परीपेक्च में 1952 में 1192, 1992 कि तराइन योदी के पश्चाल मुहमद गौरी द्वारा, उत्तर भारत में सत्ता के विस्तार के प्रियासों के तहत, मद्देश में बिजय थी, या थी बुंदेलकंड की बिजय कुट्बुद्दीन एवक ने मुहमद गौरी की अनुपस्तिती में 1202-1203 में बुंदेलकंड पर आक्मर किया और चंदेल सासक परमर्दीयो को पराजित का कलिंजर महोबा और खजराहो पर अधिकार किया था मालबा में कुट्ब मुद्दीन एवक का पहला धावा उज्जयन पर था का उज्जयन पर? 1211 इसवी में इल्तुतमिस ने ग्वालिया दुरु को घेल लिया था 11 माई के घेराओं के बाद पितीहार सासकों की पराज़े हुई इसमें 1234 इसवी में इल्तुतमिस ने अपना मालबा अभियान के दौरान बेलसा पर अक्मार किया उसे तहसनहस कर दिया था 1201 इंक्यावन में बलबन ने उल्गू खा की नेतत में कलिंजर पर अक्मण किया था 12092 में अलाउद्दीन द्वारा जलालूद्दीन खिल जी के काल में मालबर पर अक्मण किया था इस समय परमाद राजा भोज दुतिय सत्ता रूठ था इस आक्रमण में ही अपने उसने बेलसा का दुरुख जीत लिया था उसके बाद चलते हैं 12052 में अलाउद्दीन ने चंदेरी पर अधिकार कर लिया और फिर उसने विदीशा पर अक्मण किया 1295 में जलालद्दीन सिकार के लिए एक अभियान पर ग्वालिय रहाया था उसने वहां के यात्रियों के लिए एक भवन बनवाया था 1296 में सुद्दान बनने के फिर्शाथ अलाउद्दीन खिल्जी ने मालवा पर आक्मण किया जिसका नेतित उसका सेना पती एन उल्मुल्क ने किया था 1305 में एन उल्मुल्क के नेतित में अलाउद्दीन ने अपने सेनी कदल मालवा पर आक्मण करने ही तू भेजा इस आक्मण में परमार सासक हर्नंद कूला मारा गया फिराय बारे 13 नवंबर 1305 को मांडू पर आलाउद्दीन की सेना का कबजा हुए 1305 को अंतिम महाल चंदेरी सासक हमीर वर्मन 1289 से 1388 वी तक के उपरां दमव जबलपुर पिदेश अलाउद्दीन के अधीन हो गये या बाद दमव से 28 किलोमेटर दूर सलेया ग्राम से प्राप्तिकभ सिलालेक से स्पष्ट होती है या सेलालीक बिक्रम संबत 1366 यानी की 1309 वी का है और उसमें अलाउद्दीन खिल्जी को सार बोम सासक का गया है 1324 यह में बटीहागर अविलेक से स्पष्ट होता है कि इस स्काल में ग्यासुद्दीन तोगलप का अधीरपत दमोचेत पलता या अविलेक फार्सी भासा में है 1328 में एक अन बटीहागर अविलेक से जो संस्कित में है ग्यात होता कि उसकाल में दमोचेत में सुल्टान महमूद अथवाद अर्थात मुहमत तोगलप का राज्य था 1359 में मुहमत तोगलप की मिवतिक विपश्चात फिरोष्टाय तोगलप दिल्ली का सुल्तान बना 1375 में देव बर्मा कन्य धन हो गया उसके उत्तरादीकारी बीर सिंग देव ने ग्वालियर पर कब्जा कर लिया और सुतंत सासक बन बैटा 1505 में एक सती लेक दमोच जिले में मिला जिसमें ग्यासुद्दीन के पुत्र नसुरुद्दीन का उलेक है 1512 में महमूद साथ उतिय की मित्ती हो गई दमोच छेती से मालवा के सुद्दानों की सत्ता समाप्थ हो गई 1425 इस भी में ग्वालियर के सिंगासन पर डूंगर सिंग बैटा उन्होंने ग्वालियर के किले के पास एक विसाल चट्टान पर जैन तीर्थ करकी मूर्टी उत्कीर की थी ग्वालियर के तॉमरबंस का सबसे महान सासक हुआ मान सिंग तॉमर कौन हुआ है? मान सिंग तॉमर एरहाप का 1486 से 1570 तक परमास सासक की पतन के बाद दिल्ली सल्तनत के दिन मालबा की इतिहास को अंदकार मर्ड यव की नाब से जाना जाता है मालबा में गौरी राजवन्स की स्थापना के साथी मालबा का इतिहास चमतकित होटा मालवा की संतनत के स्थावग दिलावर खान गोरी का वास्तवित नाव हुसेन था और मात पक्ष्य से वैद्धमस्क के सुल्तान सिहावुतीन गोरी का बंसक्त था अपने आपको मालवा के सुतंसासक शुद्णान गोशत किया मालवा में मत्यूगीन मुसलिम इस्थापत कला का संस्थापक राया है कौन दिलावर खा? दिलावर खा ने धार और मांडू में दो मश्जेनों का निर्माड भी कराया है जिसमें इस्थानियों और मुस्लिम सेली का समन वड़े धार और मांडू में दो मस्जिदों का निर्माट किसने किराय था दिलावर खान 1426 भी में दिलावर खान गौरी का बड़ा पुत अल्प खान होसंग साहे का अस सुल्टान की पद्वीदारन करगदी पर पेठा होसंग साहे ने मांडू को अपनी राधनी बनाया था वरतमान में मांडू में जो होसंग साहे का मकबरा है उसे महमूद खिलगी ने अपने सासनकाल में बनवाया था मांडू में है होसंग साहे का मकबरा सुल्टान होसंग साहे की मित्व के दो दिन बाद 8 जुलाई 1425 को 1435 को गजनी खान सुल्टान मुहम्मद साहे गौरी की नाम से गद्दी पर बैठा 2 जुलाई 1526 में बहादुर साहे गुजरात का सुल्टान बना और 28 मार्च 1531 में मालवा पर आकमड का मांडू पर अधिकार कर लिया इसने 31 मार्च 1531 को बहादुर साहे ने मांडू में खुत्वा अपने नाम का पढ़वाया और मालवा पर गुजरात का अधिकार हो गया फिर हाता है आपका जून जून 1535 जून 1535 मांडू पर हुमायू का अधिकार हो गया मालवा में हुमायू का कुछ समय रहना निरहतक सिद्धुआ क्योंकि उसकी उपस्तिती में मालवा में केबल सैनिक अधिपत्य थी मल्लू खां सिकंदर खां महतर जम्मूर ने उज्जेन साहित मालवा के 36 इस्थानों पर अधिकार कर लिया हुमायू के जाने के बाद बहादुर साय ने मालवा में मल्लू खां को सुविदार निप किया बहादुर सार के उत्तरादिकारी महमूर साय ने मल्लू खां को मांडू में कादिर साय की उपादी बिदान करो उसके नाम से खुत्वा पढ़ने और सिक्के जारी करने का फर्या परमान जारी किया 22 मई 1545 में कलिंजर के किले के घेरे के समय सेसाय की मित्ती हो गई थी 1555 से पचपन में सुजाद खां मालवा में सुतन्त हो गया मालवा से बाहर अपनी सक्ता इस्थापित करने के फ्यतन में वाज बहादर ने पूर में गड़ा राजी की गोंड राणी दुर्गावती पर आकमर किया जिसमें वह बुरी तरह से पराजित हुआ मुगल समराट अकवर ने आदम खां की नेतित में 12 मार्च 1561 में मालवा की बिजय के लिए सेना बिज थी 1528 से में मालवा में राजपूत के प्रभुत्य के समन समय आश्टा नैमीनाथ में ने इस्थानिये हिंदी में स्रीपाल चरित, सुदर्सन चरित और नैमीनाथ पुराण की रजणाकी थे मालवा में नर्थकियों को पत्तूरिया कहा जाता है मालवा के प्यारमविक भगनों में चार मस्जिने पिरमुक थी जिनका निर्माट 1425 इस्थी के मद्दुगा कमाल मौला मस्जिद और लाट मस्जिद धार में दिलावर खाट की मस्जिद मलिक मुगीस की मस्जिद मालवा में ठीक पंद्रवी और सोलवी सदी में पूरे 200 साल तक मद्देश का पश्चिमी हिस्था यानि बर्टमान बोरान फूर जिले का इलाका खान देश के फरूकी सुल्टानों की अंतरगत रहा है असीडगर के किले को दक्किन के रास्ते का फैरुओा कहर माना जाता है असीडगर इस सल्तनात का सबसे महत्मूर और सच्चित किला माना जाता है अंगरेज याप्री राल फिच लिखता है कि बुरहानपूर की सिक्के एक तरह की चान्दी के बने होते थे जो गोल और मौटे होते थे उनकी कीमत 20 पैसे होती थी कितने 20 पैसे राजा अली खान ने 1588 से 1589 में बुरहानपूर में जामावजजित बनवाई जिसमें दो सिला लेकें एक अर्वी में और दूसरा आपका संस्कित में फरवरी 1601 में असीरगर के किले पर बादसाय अकबर कादिकार हो गया है पंद्रवी और सोलवी सदी में भारत में जितने भी सूफी संथ हुए उन्में से जान्दा तब बुरहानपूर में रहे हैं बुरहानपूर की स्थापना सेख बुरहानुद्दीन नामा के सूफी संथ के नाम पर हुई थी जीए अकबर नामा में गड मंदला को गड कठंगा नाम कहा गया है सब्तरहसो इसवी के आसपास जब कॉंड राजा नरेंद साय ने रामनागर से राध्दानी हटा कर मंदला इस्थाना अंतित की तो गडा राज गड़ मंदला की नाम से जाने जाने लगा 18 सदी के मराठी और अंग्रेजी सरोतों में से गड़ मंदला भी ही कहा गया है गड़ाराज के महानतम सासक संग्राम साई के सिक्के में उसे पोलस सरी वंसी कहा जाता है नर रई काई होते हैं मुगलों की गड़ाराज की बिजय का पहला चरन था खेला का किला आज मदलपिदेश के बेतूल जिले में अवस्तित है खेला का किला मुकंद राज स्वामी के मराठी गरंद विबेक सिंधून या उलेक मिलता है कि मुकंद राज अपने अंतिम दिन खेला की राज़कूर राजा जैत पाल की संरक्षन में बिताए खेला राज की सबसे पितापी राजा का नाम नर्सिंग राय था इतिहासकार फरिस्ता की कृति तारी के फरिस्ता में खेला राज का प्रमाड़ी को लेक मिलता है 1621 में दक्कन के अभियान में जो सफलता अकवर को मिली थी उससे बरार का पिदेश भी उसके अधिकार में आ गया था जाटवा देवगड का ऐसा पहला सासक था जिसका उलेक निर्विबाद रूम में से इतिहास में मिलता है देवगड के सासक के रूम में जाटवा कवलेक, अकवर नामा और आईने ये अकवरी दोनों में मिलता है नांगपुर के गौंड राजा स्वयम को देवगड के संस्थानिक कहते थे बुंदेला ठाकरों का उद्वाई अयुद्या के राजा रामचंद के जेश्ट पुत लव के बंस से हूँ माना जाता है अधिकास विद्वाना को मत है कि बुंदेला ठाकर, बिंदछित या बिंद्या वटी परवत अंचल के भूभाग में राज इस्थापत करने के कारण बिंदेला और बाद में बुंदेला नाम से पिसिद हुए ऐसी मानता है कि चौदेवी सदीव के अंत में इस भूभाग का नाम जिजाग भुपती के इस्थान पर बुंदेलखंड पढ़ाता है अजमेर के पिसे दे सासक फितिवी राज चौहां तिती है 1178 से 1193 ने चंदे सासक परमर्दीयों पर सन 1882-83 में आखमाण कर बुंदेलखंड के महोवा से लगे भूभाग पर अब इतना अधिकार जमालियत 1202 से 1203 में कुत्व बुद्दीन एवक ने बुंदेलखंड के पिसे दुरू कलिंजर पर आखमण किया था 1231 में दिल्ली के सुद्दान इल्दोत्मिस ने कलिंजर पर आखमण किया जो किवल लूट पार्ट तक सीमित था मलखान सींग के निर्धन के बाद रुद्द प्रताब बुंदेला उसका उत्तराधिकारी हुआ उसने बुंदेला की नवीन रादधानी ओरचा की निव तीन अप्रेल 1531 को रखी थी इसलाम साज सूर 1545 से 53 तक जतारा वर्थमान टीकमवर्जली की तहसीर को विवाजित कर इसका नाम इसलामाबाद कर दिया था इसना इसना भार्थी चंद ने पुना जत्रा पर कपजा कर उसका नाम इसलामाबाद के स्थान पर जतारा ही पिच्रित किया था और अभी भी आप जतारा ही इसे पूला जाता है भार्थी चंद के बाद उसका भाई मधूकर साहिं बुंदेला उर्चा की गद्धी पर बैठा मधूकर साहिं और उसकी रानी गडेश कूवरी दोनों ही धारमेक प्रवित्थी के थे बेअपने मात्ये पर बड़ा सा तिलक लगाते थे दो आज भी मधूकर साहिं तिलक के नाम से पिसद है मदूकर साय के आठ पुत्रों में एक बीर सिंग देव को बरतमार में दतिया जिले में इस्ति छोटी बढ़ोनी की जागीर मिली थी अकबर के बिद्रोही पुत्र सह जादा सलीम की कहने पर वीर सिंग देव ने दच्छन से आगरा की और जाते समय अकबर के बिशिष्ट मंत्री अबुल फजल का बद नर्वर आंत्री के वीच सराय वरार में 9 अगस्त 1602 को कर दिया था मुरक्को निवासी एबन बतूता दिल्ली के सुल्तान मुहमत बिन तुगलक के समय भारत की यात्रा पर आया उसने अपने यात्रा वितान्त में चंदेरी के विशाय में लिखाया या नगर बहुत बढ़ाया और बाजारों में सदा भीड लगी रहती है जन्वरी 1528 में बाबर ने चंदेरी पर आख्मन कर दिया उसे विजित किया सुल्तान अलाउद्दीन खिल्जी ने 1340 में चंदेरी पर अधिकार कर समस्त मालवा को अपने अधिकार में कर लिया होसंग सायं 1415 से 1405 से 1435 के सासनकाल में चंदेरी में अनेक महत्पून इमारतें तालाव आधी बने थे जिनमें दिल्ली दरवाजा पिर मोख है चंदेरी में चंदेरी का सासक मेधनी देराव मेधनी राय चित्तोड के पिसिद राणा संग्राम को अपना सरक्षक मानता था बाबर ने बाबर नामा नामक गरंथ में लिखाए कि मेधनी राय राणा सांगा का अतिंत विस्वास विस्वासी आदमी था बुंदेलखंड के सभी सासकों को आंचलिक कागज पत्रों में महराजा दीराज ही लिखा जाता था दलपत राय बुंदेला 1678 से 1707 इसवी तर दतिया राज का सरवादिक पिसिद्ध सासक हुआ उसका अमूल नाम था पिरताब सीन दलपत राय बुंदेला ने दतिया में एक बिसाल दुर्व का निर्मार करवाए इसका नाम पिरताब गड़ दुर्व है बुंदेलखंड के अंचल में कहावत आज भी पिसिद्ध है कि दतिया दलपत राव की जीत सके ना कोई पित्वी सीन बुंदेला हिंदी साहित के इतियास में रसनीदी के नाम से बिख्या थे 1783 इसवी में बिक्रमादिस सीन ने ओर्चा रियासत की विराद्धानी ओर्चा की स्थान पर टेहरी को बनाय था 1785 में भगवान किष्ण के एक नाम टीकम के आधार पर टेहरी का नाम आपका टीकम गड़ रखा गया था 4 मई 1608 को ओर्चा के सैने को और बगाट के जगीदार के बीच योद्धुगा जो बगाट का योद्ध कहलाया ठीक है 1816 में चंदेरी राजी की स्थापना ओर्चा राजी की ततकाली सासर राम सायं 1605 में ओर्चा से इस्थाननांतित का चंदेरी भेज़ जाने के कारण हुई थी ग्वालियर के सिंदिया त्रेंच कमांडर जीन बेटिष्ट ने 1810 में चंदेरी पर आखमण कर इसमें दो तेहाई भूबाग पर अधिकार कर लिया थी 1813 में चंदेरी का सिंदिया का कपजा हो गया बुंदेल गंड और मुगल संबंद बुंदेल गंड सासक सोहन पान ने खंगारों की सक्ती का दमन कर बुंदेला राज़ की नीव रखी थी इनकी राध्धानी थी और चा बीशिंग बुंदेला ने अबुल फजल की हत्या की थी चंपतराय का विद्रोग औरंगजेब की नीती से असंतुष्ट हो चंपतराय ने विद्रोग किया था फिर आता है आपका बगेलवंस और मुगलसमन बगेल राजचित का नाम बथा था जो बदमारीवा है राजा रामचंद की दरवार में तानसें तन्ना पांड़े रहता था अकबर की दूथ जलाल खाने तानसें को रामचंद से लेकर अकबर की दरवार में पहुंचाया था बथा राज की अंतिम सासक मारतंड सें थी इथाप का मद्द काल बात करेंगे हम लोग आधुनीक काल के बारे में मद्देश के परिपेक्च में आधुनीक काल को देखेंगे मुखलों के पतन के बाद मालबा पर होलकर बंस का राज इस्थापित हुआ 1727 में मलहार राओ होलकर को मालबा के पाँच महलों की सनत पेशवा से मिली थी 1729 में धार देवास के पबार राज को भी सनत मिली 1730 इस्वी में मलहार राओ मालबा के सरवोच सासक निवत हुए मलहार राओ होलकर की मित्तिव के बाद माले राओ होलकर राजा बना माले राओ की मित्तिव के पाँच उसकी मा एहल लियावाई ने होलकर सासन की बागडोर समाली थी फेसवाब आजी राओ ने 1732 में मालवा सुबा होलकर सिंधिया और पवार के वीच विवक्त कर दिये 1732 में मालवा में निमलिकित मराथ्व राज्यों की निवपड़ी इंदोर में आपका होलकर राज वन्स धार में आन्वंधरा और पवार वन्स देवास और बड़ी पांती में तुकोजी बन्स, देवास और छोटी पांती में जीवाजी बन्स, होलकरों ने 1757 के गदर में किरांतिकारियों का गुप्त समध्दन किया था, होलकर बन्स के अंतिम राजा तुकोजी तितिये की समय इस राजय का बिलाए भारस संग में करके म भाद भारत का अंग बना दिया फिर आता है हमारा सिंधिया को सिंधिया बंस कौन सा सिंधिया बंस सिंधिया बंस की बात करने तो 1731 में मालवा का एक पाथ सिंधिया को मिला था उस समय रानो जी सिंधिया सा सकते 1765 में महादीजी सिंधिया ने गोहत के जाट राया द्राना लोकेंद सिंग जाट से ग्वालियर का किला चीना महादीजी सिंदिया ने ग्वालियर समराज की इस्थापना की थी 1794 में दौलत राओ सिंदिया महादीजी के उत्रादीकारी बने सिंदिया बंस की आरंबीक राजधानी उज्जेन थी दौलत राव ने उज्जेन के स्थान पर ग्वालियर को अपनी राधनानी 1810 में बनाए अपरेल 1948 में जीवाजी राव सिंदिया के समयी मद्भारत के राज्याओं का एक सन्मूंगे बनाए गए मद्भारत का उद्गाटन 28 में 1948 को जवाहलाल नहरू ने किया था आजादी के बाद मद्भारत के पहले राज्पिरमों के रूम में जीवाजी राव सिंदिया को सपत दिलाई 18 में 1948 को फिर बात करते हैं स्वाधिन्ता संग्रा अठारे सो अठारे इस भी में मद्भ पे देश के महाकॉंसल चेत में सरप्थम अंग्रेजों के परूद विद्रो सुरू हो गए जिसका नेतत नांगपुर के सासक अप्पाजी भौसले द्वारा किया गया था नांगपुर के तद्कालें देश भक्त अप्पाजी भौसले को अंग्रेजों ने मंडला बैतूल चेत बाड़ा सेवनी एवं नर्वदा कच्छार कच्छेत छोड़ देने जितू बाद किया अप्पाजी भौसले ने अरवी सेनकों की सायता से बैतूल की समीप अंग्रेजों से योध किया किन्तुवे पराजित हो गए थे सन 1842 में नर्वनिकपुर के जमिदार धिलन साय और हिरापुर के क्रेन साय ने अंग्रेजों के विरोध बिद्रो किया थे फिर आती ही आपकी 1857 की किरांती बहुत ही महत्पून है 1857 के पिथम सुदंता संग्राम के समय मद्द पिद्रेश में सबसे पहले बिद्रो आपका नीमत चाओनी में कहां नीमत चाओनी में इससे याद रखना है तीन जून 1857 को पैदल एवं खोड सबाल सैनिकों के द्वारां किया गया था करनल सीवी सौबर्ष ने राजपू सैनिकों की मद्द से नीमत चाओनी के विद्रो को दबा दिया ग्वालियर की मुरार चाओनी के सैनिकों ने विद्रो कर संचार विवस्ता भंग कर दी मतावन को सिपूरी में विद्रोव हुआ इसी समय महुच्छाउनी में सहाधत खां सहाधत खां की नितत में जवर्जश्ट विद्रोव हुआ और अंग्रीजी सेना परास्त कर दी गई कि इसी किरांतिकारी इसी किरांतिकी मुख पात रानी लच्छिम भाई थी जिन्होंने तत्या टौपी के साथ ग्वालियर का घेरा डाले तत्या टौपी दो बरसों तक गुरिल्ला युद लड़ती रहे लेकिन नरवर के गद्दार सामंत मांसिंग सिंधिया के सामंत ने उन्हें अंग्रेजों को सुपोर्ट कर दिया तथा सिवपुरी में उन्हें 18 अप्रेल 1969 को फासी दे दी गई यहां आपने एक ध्यान दिया क्या लेखा है नर्वर के गद्दार मांसी इनने उन्हें अंग्रेजों के सुपोर्ट कर दिया और सिवपुरी में उन्हें 18 एप्रेल 1869 को फांसी दे दिये इतिहास देखिए किसी हुमापनी करती है आप अगर किसी के साथ गलग करती है या देश के साथ गद्दारी करती है आपको इतिहास में आपके जाने के बाद साथ फर्क ना पड़े लेकिन नाम उसकी सजाई कहलो मिलेगी आपको देखिए सिंधिया के आँगे भी आपको गद्दार सब्द में लेगा और इनके आँगे भी तत्या टोपे को सिवपुरी के जंगलों में मेजर मीडू ने सडेंत पूर्वक पकड़ा था एक और बीरांगना अबंती भाई ने ग्रामगर वियासत मंडला में जासी किरानी जैसी भूमिक्या निवाई और अंगरेजी सेना पती वायडन को भागने पर मरगूर किया अबंती भाई ने अपनी अंगर अक्ची का गिर्धारी भाई की कटार से आत्मत्याग कर ली थी 1857 अठारे सो संतावन की किरांती के समय ग्वालिय नरेश महराजा जीवाजी राओ सिंधिया थे जवरिया लेवी के परोद चाचल लांदोलन दीवा में चलाये गया था नर्सिंगड़ के यह राज चैंसिंग अंग्रेशों के परोद सहीद हो वे राजी के पहली सेनानी थे कौन चैंसिंग ठीक है जहांती की राणी लच्चमी भाई अठारे जून 1858 को ग्वालियर में यून रोज की सेना का साथ यूद करते हुए सहीद हो गई मालवा विद्रो का क्यंद इंदोर था जहां सादत खा की नितत में हॉलकर सैन टुकडी ने अंग्रेशों के विरोध विद्रो किया था इस समय इंद्रोर रैजीमेंट का नितत करता कर्णल डियूरेंड था 1857 में महू के विद्रो का नेतत मुराद अली खाने किया था मंडलेस और उज्जेन सेंट्रल जेल पर विद्रो ही सेनकों ने हामला कर सरकारी खजाना लूट लिया बस सडैन्त होने की घोशना कर दी सुतन्त होने की सोथ इस विद्रो में वंगाल रेजिमेंट के कैप्टन बरंजामीन हैप्स मारे गए तथा विद्रोईयों ने दो वर्स तक यहां सासन किया पशिमी निवाड के भीमा नायक की नितत में आदिवासियों की संगटिस सेना ने सेंदवा में विद्रो किया भोपाल की बेगम सिकंदर ने अंग्रेजों का साथ दिया था होलकर भी विद्रोईयों को आपित्यक्ष्रोप से सहायता दी थी करनल डिवरेंड करनल इस्टाकटो और कैप्टन लुडूओ वक कीत को भोपाल की बेगम सिकंदर ने सरंड़ दी थी सन 1857 के मुक्ष बिद्रोई यह बिद्रोई हैं आपके संबंदित इस्थल है सेख रम्जान यह सागर से संबंदित थे टंड्या वील यह आपके खरगोन से इस तरह की कुश्चेंस पूचे जाते हैं जहुत ठीर कि इनका कहां की नेतित करता थी सेख रम्जान कहां से सागर तंड्या वील खरगोन संकर सायं गड्मंडला राजय ठाकुर पिरसार रागोरगड नारायन सिंग रायपूंस साधत खान बहू रानी लच्मी बाई जासी कालपी सुरेंदराय संबलपूर चतिरगड तत्या टोपे कानपूर जासी ग्वालियर भीमा नायक मंडलेसर उज् रानी अवंती बाई रामगड जलकारी बाई जासी लच्छमी बाई की अंगरक्चक गिर्धारी बाई रामगड अवंती बाई की अंगरक्चक श्री बहादुर एवं देवी सिंग मंडला और कुंगर चैन सिंग सिहोर बात करते हैं अब हम लोग राष्टिय सुतंता अंदूलन के बारे में किसके? राष्टिय सुतंता अंदूलन 1899 में लाहोर में संपन कॉंग्रेस अधी विसंद में डॉक्टर हरी सिंग गौर ने नियाय विभाग और सासन को पित्थक करने की आवाज उठाई थी भारतिय राष्टि कॉंग्रेस की गतिविदियों की सुरुवात मद्ध पिदेश में 1904 में मानी जाती है कब 1904 में 1906 में जावलपूर में कॉंग्रेस का प्रांतिय अभी दीवेशन कायोजित हुआ इसमें पिदेश की पंडित रवी संक सुकल और डॉक्टर रागवेंद हरी सिंग और आधी ने सक्क्रिय भागेदारी की थी राजनितिक रूप से क्रांतिकारी गतिविदियों को अंजाम देने के लिए 1907 में जबलपूर में क्रांतिकारी दल का गठन किया गया 1915 में जबलपूर में हॉम रूल लीक की स्थाफना हुई थी भारत में पहली अंत्रिम निर्वाची सरकार काबूल अफगानिस्तान में 1915 में गठित की गई थी इसके पिदानमंत्री थे भोपाल के मौलाना बरतुला वर्स 1916 में मद्पिदेश के सीवनी जले में सोतंता अंदुलन की शुरुआत हुई थी राज के मगनलाल बांगडी ने हिंदुस्तानी लाल सेना का गठन कर अंग्रेजों की विरूद सुतंता संग्राच में भाग लिया माखलाल चतुरुवेदी की नितत में कसाई खाना अंदुलन 1920 में रतोना सागर में किया गया था याद रुखना कसाई खाना अंदुलन की नितत करता कौन थी माखलाल चतुरुवेदी 1920 में हुआ है रतोना सागर में प्रभाकर डुंडी राज असयोग अंदुलन की प्रवेश प्यदेश में नितत करता है खेलाफ़त अंदुलन का नितत विदेश में अब्दुल जफार खान में किया था किसने अब्दुल जफार खान भोपाल रियासत की सेवर कोदवाली के सामने 1922 में विदेश्ती वस्तनों की होली जलाई गई थी बात करते हैं जवलपूर जहन्डा सत्त्य आगे रहें 1923 में आसहयो अंदुलन की तेयारी की जाच परताल के लिए गठेत कांगरेग की समती में जवलपूर आई जिसके नेतत करता थे नेता हकीम अजबल खा अजमल खां जवलपूर कांग्रेस कमेटी ने अजमल खां के सम समान में जवलपूर नांगर पाली का भवन में पर राष्टिय तिरंगा धजफायराने का नेड़े लिया था यह समान डिप्टी कविश्णर गोरे को वेटिस हुकूमत का अपमान मैसूस गया उसने आदेश दिया कि तरंगे जंडे को नाकिवल उतार दिया जाए बलकि प अपमान जनक कारवाही के विरोद में पंडिस सुंदरलाल समुद्राज कुमार चोहान सुमद्रा कुमारी चोहान नातुरा मोदी नरसिंग दास अगवाल लचमर सिंग चोहान आदी ने जंडे के साथ जलूस निकाला पुलिस ने सभी नेतत्त करताओं को गिरपतार कर लिय पर मुकद्मा चलाकर उन्हें च्छे मास के कारवास की सजाश दी थी जंडा सकत्या ग्रहियों की गिरपतारी के बाद प्रैमचंद सीताराम ज्यादाओ जिंगिलाल स्वणकार टोडल लाला आदी ने टाउन हॉल में पर जंडा फैरा दिया और यहीं से जंडा अधनूलन की सुरूआत्यू इस राष्टी अम्मान के पितिकार स्वरूफ इसमें जंडा अंधूलन के संचालन का निश्चय किया जमनालाल बजाच की नेतत में इस अंधूलन का केंद बिंदू आपका नांगपूर को बनाए गया 13 अपरेल 1923 को मंचे रसा आवारी की नेतत में जंडा सत्या ग्रहियों का पहला जूस नांगपूर से निकाला गया इस दोरान सरोजनी नाइडू और मौलाना आजात का जबलपूर में आगवन हुआ कंचे दी लाल वंसी लाल कासी पिरसाद ने टाउन हॉल पर जंडा फैरा आया इन तीनों श्वैम सेपकों को गरपतार कर तीन तीन माय की कैद की सजा सुनाई गी थी फिर बात करते हैं हम लोग जंगल सत्र आ गये जंगल सत्र आ गये यह हुए आपका 1930 में टूरिया जंगल सत्र आ गये सीवनी जिला तथा घोड़ा डॉंगरी सत्र आ गये बैतूल के आदिवासियों द्वारा किया गया था तूरिया जंगल सत्र आ गये 1930 में सीवनी जिले में दांडी माज के समय दुरगा संकर मेहिता की नेतित्त में किया गया था गोड़ा डॉंगरी जंगल सत्र आ गये यह गजन सिंग गंजन सिंग कोरकु के नेतित्त में हुआ था तूरिया जंगल सत्यागे याद रखना किसके यह आपका दुरगा संकर मेहिता के नितत्य में हुगा गोड़ा डॉंगरी यह गंजन सींग कोरकु भी नितत्य में हुगा फिर होता है अपना नमक सत्यागे जवलपूर में सेट गोबिन दास एवं द्वार का प्रिसाद में स्के नितत्त में 6 अपरेल 1930 को नमक सत्यागे की सुरुआत हुई 1930 में नमक सत्यागे की समय सिवनी में किसरी दुरगा संकर मेहिता ने गांधी चोग पर नमक बना कर सत्यागे किया पंजाब मेलहत्यागाण 1931 खनडवा रेल्वे स्टेशन से समंद्य थे पंजाब मेलहत्याकाण 1931 यह अपका खनडवा रेल्वे स्टेशन से समंद्य थे कई बार इससे question पूछा गया है इसे याद रखना है चरणफादी का नरसंगा है 1931 में शतरपोर छित में चरणफादी का गराम में 6 सैनानी सहीद हुए इसे मदपिदेश का जलिया वाला बाग कांड के नाम से जाना जाता है गोली चलाने का अदेश कर्नल फिरसर ने दिया था किसने कर्नल फिरसर 1931 में रतलाम में स्तरी सेवादल्गी स्थाबना की गई रतलाम में राष्टी आंदोलन सूत का सूतपाद स्वामी ज्यानन्द की पेड़ना से प्यारम हुए था जहां हुआ में कर्विद्धी विरोधी आंदोलन 1935 में चलाए गया था फिर आता है आपका व्यक्तिगा सत्या गए 1949 में जबलपुर में व्यक्तिगा सत्या गए कि सुरूँ आत हुई थी तिपपुरी जबलपुर की निकट है मैं कॉंग्रेस का अधिवेशन 1949 का हुआ चरूर हाईवा चावल वसूली पिकरान सीधी जले से संबन दे थे आपका फिर है आपका भारत चोड़ो आंदुलन क्या है भारत चोड़ो आंदुलन 1942 मद्विदेस में 1942 के भारत चोड़ो आंदुलन की सुरूआत ग्वालिय रियासत की विदीशा से हुई थी मंदलेसोर में करांदिकारी बंदियों ने जेल तोड़ी तथा भोपाल के नवाप के विरोध भारत चोड़ो आंदुलन छेड़ा 1948 सीषवी में दिल्ली में मद्वारत के राजाओं के संब्यलन में जीवाजी राव सिंधिया गुराच प्रमू बनाए गया खंडवा से सुबोध सिंधू और जवलपूर से जवलपूर टाइम्स की पिकासन के साथ राष्टवाद का पिचार बढ़ने लगा माखनलाल चतुरवेदी ने अपने पत्त करमबीर से राष्टिय चेतना के पिचार को नई दिसा दी छलिए हम लोग बात कर लेते हैं कुछ मद्विदेश के प्रमुक सुतनता सैनानियों के बारे में सबसे पहले बात करते हैं चंद सेकर आजाद जी के बारे में अमर्व सहीद चंद सेकर आजाद का जनम मद्विदेश के जहाबुगा बर्तमान अली राजपुर जिले के भावरा ग्राम में 23 जुलाई 1906 को गुगा था संचालन किया था चंद सेकर ने अदालत में अपना नाम आजाद और पिता का नाम स्वादीन अपना घर जेल खाना बताया था चंद सेकर आजाद भगस सींग आदी ने मिलकर हिंदोस्तान सोसलिष्ट रिफब्लीकन एसोसियेशन की स्थापना 1927 में की थी चंद सेकर आजाद ओडशा टीकमगड में कुस्समाय भूमिगत रहे थे 27 परपरी 1931 को चंद सेकर आजाद इलावाद की अलफेड पार्क में बैठी थे यहीं पर उनकी पुलिस से मुटबेड हुई और जब एक गोली बची तो भारत माता के या सपूत खुद को गोली मार कर सहीद हो गया तो याद रुखिए अलफेड पार्क या चंद सेकर पार्ग इनई की याद में बना हुए है ठीक होँए पर हैं आपके जन्नायक टंड्यावील आदिवासियों के जन्नायक और निवाड का गौरप कहे जाने वाले टंड्यावील का जन्नायक अठारे सो ब्यालीस में फश्चिमी निवाड की ग्रामबीरी में हुगा था उनका बास्तिविक नाम था तांतियावील जिसे अंग्रेजों ने टंड्याक कर दिया 1857 की किरांती बे महज 15 बरस के थे तभी अंग्रेजों के बिद्रो पैरम कर दिया आदिवासियों के रॉबिन होड नाम से जाने जाने वाले टंड्यावील अंग्रेजों की छद चाय में फलने फूलने वाले जमाकोरों से लूट कर माल के लूट गए गए माल को भूखे न 1889 में घिरप ताय तंड्या तंट्या पर राजदुरोव का मुकद्म चलाए गया जिसकी तहर 4 दिसंबर 1889 को उन्हें फाशी दे गई फिर हैं आपके कुंगर चैन सिंग कुंगर चैन सिंग को मद्ध पिदेस का पित्थम सहीद कहलाने का गौर अनल, सहे होए थे थे फिर आपके तत्या टोपी तत्या टोपी 1857 के उन भी सेनानियों में सेख थे जिनकी आरंबिक निष्टा फेशवा परिवार के पिती थी फेशवा नाना साहब की ओर से उन्होंने सेनाओं का नितित किया था तत्या टोपी ने तत्या टोपी का जनम नासिख के निकट महाराष्ट के पतोदा जलेके इवला गाउं में 1814 में हुए था उनका वास्तविक नाम था रामचंद पांडू रंग। तत्या टोपी का वास्तविक नाम किया थाした रामचंद पांडू रंग। उनके पिता पांडूर रंग भट बाजी राओ के याँ पुरोहित थे। जासी की रानी लच्चमी वाई के साथ गवालियर पारदिकार करने में उनका मत्मूर एक दान रहा है। अठारे अपरेल 1869 को तत्या टोपी को सिवपुरी में फांसी दे दी गी थी। जब अठारे अपरेल 1869 को फिरें आपकी जासी की रानी लच्चमी वाई। जासी की रानी लच्चमी वाई। 1857 के विद्रो की महान सतंता सैनानी रानी लच्चमी वाई का जनम बराणसी में हुआ था। वच्चपन का नाम मनू था। उनके पिता मोरोपंद तामबे और माता भागी रती थी। उनका विवा जासी की महराजा गंगा धर राओ से उत्रादिकारी मानने से इंकार कर दिया तथा जासी को बेटेस समराज में मिला लिया गया। इसका बिरोत करते हुए रानी लच्चमी वाई ने बेटेस सत्ता से बहेंकर संगहस किया। करती हुई बीरगती को प्राप्त होई। बर्स 2013 में उनकी इसमेती में मद्पिदेस सरकार ने बीरांगना लच्चमी वाई राष्टिय सम्मान इस्थापित किया। फिरें आपकी बीरांगना अवंति वाई। वीरांगना अवंति वाई का जन्म 16 अगस्त 1831 को मद्पिदे की गाउ में हुए। मंडला जिले की बीर सैनानियों में रामगड की राणी को देश की महानतम बीरांगनाओं में इस्थान परापते। उनका विवाई सिवरात्री के दिन मंडला जिले के रामगड रियासत के राजकुमार बिक्रम जीत सिंग के साथ हुए तो सन 1850 में रा अपने हाथों में ले लिया। रानी ने अपना विरोध प्रिगट करते हुए वहां नेउक्त अंग्रेज अधिकारी को मार भगाया। राजकासासन अपने हाथों में ले लिया। रानी मित्यू परयंत अंग्रेजों से संगयस करती रही। 20 मार्च 1858 को भी युद करती हु फिर हैं आपके राजा वक्तावर सिंग, अमजिहरा के राजा वक्तावर सिंग मालवा के पहले सासक थी, जिन्होंने कमपणी के सासन का अंत करने कबीडा उठाये था, उन्होंने अंग्रेजों को कड़ी टकर दी, किन्तु अपने ही सहयोगईयों द्वारा, विस्वासगात क कारण राजा घिरपतार किये गए अंग्रेजों ने उन्हें इंद ओर में फासी वच चड़ा दिया थाको रडमत सींग काकू गुलाम भारत में अंग्रेजों के खिलाब सतंता संगराम चेडने वाले मद्पदेश बिंदचित के थाको रडमत सींग का नाम प्रमों के उन्हो हमला करने के लिए किसरी सींग बंदेला की नेतित में एक फौज भेज दिया रडजीत सींग बाग केसरी सिंग्धों की फौजों में गहमासाने युद्ध उया अंत में रडभमत सींग और केसरी सींग भी आमने सामने हुए और उन्होंने केसरी सिंग के युद में मार डाला अंग्रेजों ने धोका दीकर उन्हें जालपा देवी के मंदिर परिशा में बने उनके मित्त बिजय संकर नांग के घर के तहे खाने से उस समय गरपतार कर दिया जब वो सो रहे थे उन्हें सन 1869 में अनन्द चतुरदिसी की उसी दिन फासी की सजा दी गई जिस दिन उनका चनम गुए था फिर हैं आपके राजा संकर साएं गड़ा मंडला के अंतिम राजा संकर साएं सोर एवं बलीदान के पितीक हैं उन्होंने मुखरम के दिन अंग्रेजों की छावनी पहामला करने की यह उजना बनाई परंतु गिर्धारी दाफ द्वारा अंग्रेज अधिकारियों को यह जानकारी दे दी गई डिप्टी कवसिंटर किलारग 14 सेप्टमबर 1850 को राजा संकर साहे की निवास पर आखमन करने पहुंचा 14 अनवयाईयों को बंदी बिना कर जेल में डाल दिया गया उन्हें देशद्रों के अपराद में मित्युदन की सजा सुनाई गया आगे बात करते हैं सहीद गुलाब सिंग सहीद गुलाब सिंग मदपदेश के महा कौसल चित के बीर सहीद गुलाब सिंग का नाम सुतंता अंदोलन से घनिश्ट रोप से जुड़ा हुआ है अगस्त 1942 को कॉंग्रिस नेताओं की रिगरबतारी के विरोध में जबलपुर में युबक गुलाब सिंग के नितित में अंदोलन किया गया गुलाब सिंग के बढ़ते कदम को रोकने के लिए 14 अगस्त को पुलिस ने जुलूस पर लाठिया चलाई जिसमें बीर गुलाब स सहीद हो गए फिर हैं सयादत खां सयादत सादत खां होलकर महराजा का विस्वास पास और बहादूर सिपाही था सादत खां मालवा मालवा ही नहीं राश्टी इस्तर पर करांती के बीरों में सामिल किये अक्टूबर 1874 में उन्हें फांसी दे दी गई फिर आपते हैं आपके भीमानायक पश्री निर्वाड रियासत के पंच मुहाली गाओं में सन 1840 में जन्मा उएन का दो अपरेल 1868 को सत्पुडा के घने जंगलों में सो सोते समय गिरपतार कर लिया गया है उनकी करमिस्थली ग्राम दुआओ बाउडी में भीमानायक को इस मारक बनाये गया है भीमानायक का फ्रयाब की बीरांगना जलकारी भाई जलकारी भाई ने अपने आसाधन कोसल आदुतियस और और अदम उसाय के साथ वेटिस सेना के छक्के चुड़ा दिये थे जलकारी भाई का जनम 22 नवंबर 1830 को हुआ दब हुआ अठारे Karma बुंदे लखंड के भोजला गाउमे हुआ था यह था कहा हुआ था जलकारी भाई का ब्रानी लच्षिमी भाई के तोपची पूरन सींग के साथ हुआ था जलकारी भाई को लच्षिमी बाई क की महला साखा दुर्गा दल में सैनापती का पद पुराप्त तो आज हम लोग ने बात कर लिए इतिहासिक परीदिस के बारे में मद्विदेश के परिप्यक्च में जो भी आपका इतिहासिक परीदिस से था इसके बारे में हम लोग ने बात की हैं आँगे हम लोग बात करेंगे खेल परीदिस के बारे में मद्विदेश के खेल परीदिस के बारे में फ्रीग चले हैं और दोस्तों तो छलीए मं लोग बात कि रहें थे मद्वदेश सामान घ्यान के बारे में तो इसमें हम लोगों वहां लश्ट लेक्चर में बात की इसमें बात करेंगे हम लोग खेल परीदेस के बारे में याद रखें आपके जितने भी मद्विदेस से समंदी चेप्टर खतम होते जाना है उनके सभी आपको एक जगह लेक्चर में जाएंगे वो है आपकी मद्विदेस सामान ग्यान के नाम से पिलेलिष्ट सूची ठीक है तो इसमें हम लोग बात करेंगे खेल परीदेस के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं राज की खेल मद्विदेस का क्या है मलकम मद्विदेस का राज की खेल है मलकम राज खेल कूंद एवा यूवा यूवा कल्यान बिवाग का गठन का हुआ एक अक्टूबर 1975 राज की खेल क्या है मलकम राज खेल कूंद एवा यूवा कल्यान बिवाग का गठन का हुआ एक अक्टूबर 1975 राज का पहला किलब क्रिकि पारिशी किलब कभगा 1890 में इन दौर में बना था पारिशी किलब 1890 में इन दौर में बना था पहला किरकेट किलब है जाल गोद्रेज को ग्रेट बॉल ऑफ चाइना कहा जाता है जाल गोद्रेज को ग्रेट बॉल ऑफ चाइना कहा जाता है राज में एकमात्र होकी छात्रावास आपका नर्सिंग पूर में है असलम से रखां होकी के अंतराश्टी के लाड़ी थे जो वैतूर से संसद बने उनकी बुस्तक का नाब है तूहेल विद होकी तो आपको याद असलम से रखां आपके होकी के अंतराश्टी के लाड़ी यह बैतूर से संसद भी रहे और इनकी बुस्तक का नाब क्या है तूहेल विद होकी आगे बात करते हैं मद्धविदेश टेवल टैनिस एसोसियेशन की स्थापना उननीस संतावन में होई जवलपुर में मद्धव एसोसियेशन की स्थापना 1944 में हुई मद्धविदेश किरकिट एसोसियेशन का मुख्याल है इंद्वर में मद्धविदेश खेलप्राधी करंट राज में पिरमोख् केल शंसता है राज का सरवोच खेलब फुरुसकार बिक्रम पुरुसकार हाएं आपका नेशनल केडिट कोर NCC इसके राज में छे मुख्याले हैं कौन को से इंदौर सागर बहुपाल जबलपूर ग्वालियर और रीवा का सैनिक इसकूल पर इसे बता दाएता हूँ, इंदोर, सागर, भोपाल, जबलपूर, वालियर, रीवा का सैनिक स्कूल 6, टी, यूवक मंडल वर्ज 1913-84 से ग्रामीट चेत्रों में यूवा गती भी दियों को प्रोसाहित करने ही तूव यूवक मंडलों का गठन किया गरे हैं बात करते हैं पाय का यूजना, कौनसा पाय का यूजना, ग्रामों में खेल अधो सरजना का विकास करान करना इस यूजना का मुक्ष देश से मत्विदेश राजि कीड़ा वईशद समाप्त कर इसके इस्थान पर मत्विदेश खेल प्रादी करना MPSA का गठन 13 जून 2011 को किया गया है इसके अध्यक्ष होते हैं खेल मंतरी मुक्ष लाए इसका भोपाल में बात करते हैं किसके बारे में नहरो इवा केंद केंदरी योजना अंतरगत नहरो इवा केंद राजी के कई जिलों में क्रियासी रहे इसे योजना का मुक्ष देश इवा सक्ती का विकास करना है योजना के आरम में प्रिदेश के 13 जिलों में नहरो इवा केंद इस्थापित की गए जिसमें दू आपके 36 गड़ में हैं बर्तमान में 19 आपके युवा केंद मद्धपिदेश में हैं एजले इस विकार हैं देवास बेतूल सिहोर जवलपूर चतरपूर ग्वालियर होसंगबाद साजापुर सिपूरी जाबुआ इंदोर तथा धास इसके अतरिक केंद सरकाह द्वारा अन केंद और सुईकित किये जा चुके जो सीधी मंदला सागर खरवोन रिवा उजयन वभोपाल में हैं युवा नेतत्य ग्रामीड विकास फ्राधीगन संस्थान आपका पचमडी में हैं पचमडी में इस संस्थान की स्थापना 14 दिसंबर 1980 को की गई थी किसकी युवा नेतत्य ग्रामीड विकास पिसी एक्छन संस्थान की युवा आपका पचमडी में है आँगे बात करते हैं राष्टी ये खेलों में मद्दपिदेश को दो सड तीन कास पदक मिले थे जो केरल में आयो जित हुए थे 35 ये पुराने हो गया है इसलिए कोई जो नए आये हुए है वैसे हम लोगों ने 2019 का पूरा करेंटरफेस देखा हुए है वहाँ जाकर आप देख लें आँगे बात करते हैं रानी रानी ताल में भारतिये खेल प्राधी कंड कपी सीक्षण केंद है तथा नो केंद विदाओं का कोचिंग सेंटर भी है याद रखिए जो करेंट अपेर से जुड़ने लाइफ पॉइंट होते हैं उन्हें आप लोग करेंट से साइकलिंग बैलोड्रेम की निव 1999 में कॉंगरिस के साथ अनकाल में रखी गई थी जैसे आपका यह जबल परिस्ति रानी ताल क्रिकेट स्टेडियम और साइकलिंग बैलोड्रेम की निव 1999 में रखी गई थी अब यह कोई बदलने माला पॉइंट नहीं है क्योंकि जो इस मतलब इस था यह साइं का मद्व छित्रिय के अंदर गोरा गाउं बोपाल में बनाए गया और धार में सब सेंटर इसका बनाए गया है पिदेश का एकमात बालक बॉलीवाल होस्टल नर्सिंग मोर में सन 2000 में आरंगुगा इसकी चमता है 22 खिलाडियों की राजधानी इसकी बोपाल में है राजधानी बोपाल में मद्व देश आसन खेल विभाग की 13 अकादमियां 2005 से संचाले थे हैं केंद्रिय खेल एवं युवक कल्यान विभाग ने मद्व देश की धार्मिक नगरी और जैन में देश की पहली मलकम अकादमी खोलने की गोशना की है यहां सबसे सबसे पहले आपको क्या रखना है धार में एक नगरी किसी गएते हैं ओजन को मद्व देश में आपकी मलकम अकादमी खोल चुकी है ठीक है मद्व देश का नहरू इस्टेडियम इंदोर में हैं अब तक सरवादी का अंतराष्टी यह बंडे किर्केट मैच खेले गया इसम 2181 में अलग से खेल एवं कल्यार विभाग की स्थापना की गया मद्व देश पहला राच्छे जिसने स्कूल में एक पीडियर खेल के लिए अनिवार कर दिया मद्व देश की दुदिया रोसनी से युग पहला स्टेडियम रोफ सिंग स्टेडियम आपका ग्वादीर में अ मद्विदेश की पितम खेल नीती 1989 में लागू किये मद्विदेश में खेलों को बढ़ावा देने के उद्देश से राज सरकार ने 2005 की अपनी नवीन खेल नीती में ओलंपिक में स्वर्ड पत्क बिजिता को एक करो रोपे का प्रोसायन रासी दिये जाने की गोश्णा किय साथी रजयत पदक बिजिता को तीस लाग उफकांस पदक बिजिता को बीज लाग ये बदब्दी रहती है इसे आप लोग याद रखिए राष्टी कीडा परिशत पटियाला की सहयोग से मदपिदेश बोपाल में राज इस्तरिये छेतीय पिसीक्षण केंद का सज्जालन किया जा रहा है जबकि इंदोर जबलपूर ग्वालियर सागर वा उज्जन में उपिसीक्षण केंद इस्थाफित किये गए हैं मदपिदेश के खेल संस्थान में मदपिदेश टेवल टेनिस एसोसीयेशन मदपिदेश बैडविंटन एसोसीयेशन मदपिदेश होकी एसोसीयेशन का मुख्याले पिदेश के जबलपूर नगर में याद रखना वर्तमार मद्विदेश क्रिकेट एसोसियेशन का फूर नाम होलकर केटखोट क्रिकेट एसोसियेशन था जो 1941 में सीके नाइडू की अध्यक्ष्टा में महराजा यसवंतरा होलकर ने गटित किया था मद्विदेश के होकी खिलाडी लतीप अनवर बाद में पाकिस्तानी होकी टीम के कप्तान बने जबकि असलम सेर खान बैतूल के सांसद बने संजय जगदाले राफ्टी क्रिकिट चैन सम्ती के सदस्वी रही मद्विदेश क्रिकेट मद्विदेश इंदोर के क्रिकेट खलाडी कैप्टन मुस्ताक अली पित्था में ऐसे भारती क्रिकेट खलाडी है जिन्होंने विदेशी धरती पर सतक बनाने का गौरब आशिल किया है किसनोंने कैप्टन मुस्ताक अली है मद्विदेश का एकमात आदिवासी केलखून विद्ध्यालय की स्थापना आपकी सिहोर नगर में की जबकि सारे सिक्षन मा विद्ध्यालय आपका वारियर में मद्विदेश पहली किर्पविट पितियोगता 1913 में कर्मनल डेली के नाम से डेली सील्ड टूनामेंट आरम हुआ जबकि रडजी ट्रॉपी पितियोगता मद्विदेश में 1934 में हुई कवीर असारी मद्विदेश होकी के पिसिद खिलाडी रहे हैं इसी तरह बी-एस कपाडिया वैडमिंटन जाल गौधरेज टेवल टैनिस असोक जगदाले क्रकेट के मद्विदेश के पिसिद खिलाडी रहे हैं मद्विदेश में विश्वामित खेल पुरुषकार की स्थापना 1994 में यह पुरुषकार यासी खिलाडी खेल पिसिद खिलाडी को पिदान किया जाता है जिसमें विगद बर्स में नियूनतम दो खिलाडियों को राष्टी एवं अंतराष्टी पितियोगीता में पदक्ठ हांसे करवाया हूँ मद्विदेश का एकलब्द पुरुषकार 19 बर्स के खिलाडियों को उत्किष्ट पिदार्शन के लिए दिया जाता है राजी के मूल निवासी को दिये जाने वाले विक्रम पुरुषकार की स्थापना 1990 में की गई मद्विदेश सासन का सबसे बड़ा खिल पुरुषकार आपका बिक्रम पुरुषकार है जिसके विजेता को एक लाख नगर विलेजर टाइपितिक चेन प्रमार पत आधी दिये जाते है तुर्वास की खील पुरुषकार किस चित में ने है, महला होटी में पिदेश के में क्षिक्षण देने के लिए ग्वालियर में जुलाई 2006 में महला होकी एकेडमी की इस्ताफना की गई थी मद्ध पिदेश मद्ध पिदेश की राधानी भोबाल से लगवग 20 किलोमीटर दूर सत्गडी में सर्फ सुविधा ये खेल गाउं को इस्ताफित किया गया ये पिदेश का पहला खेल गाउं होगा सेप्टमबर 2006 में पिदेश की राधानी भोबाल इस्तित बड़ी जीली के जल कीड़ा केंद पर देश के पहले सेलिंग इस्ताफना की गई थी भारती महला क्रिकेट टीम की कप्तान अर्जुन अबाउड एवं विक्रम अबाउड से पुरुस्कत मद्विदेश की महला खिलाडी याक्री संद्याग्यवाल हैं 1998 में मद्विदेश रडजी ट्राफी में उबिजेता रही थी हैं जिन्होंने टीम के कप्तान चन्दकान पंडित थे सीता साहू रीवा निवासी सीता साहू ने इस्पेशल एंथिस ओलंपिक 2011 में 200 मीटर वा 1600 में दो कांस पदक जीते थे पांसीं तोमर इनका नाम याद रखिए यहां मुझे लगता है कि समर कुछ भी करवा सकता है कब बदल जाये कब क्या हो जाया कुछ पता भी ने चलता है पांतिंग तो मरे एथलीट खलाडी पूर सैनिक एबं बागी एथलीट खलाडी भी है पूर सैनिक भी है और बागी भी बने फिल इनका जनब मुरेना जिले के पूर्शा की निकट बेड़ोसा नामक जगह पर हुग गया था इन्होंने 1999 के अंठावन के ACN Games में भारत का पिती निदित किया तथा ये साथ बार बाधा दोड के राष्टिये चेंपियन रह चुके लंडन ओलंपिक में मत्विदेश का पिती निदित करने वाले खिलाडी सेवेंद सींग होकी से थे मत्विदेश के इंदोर सहर का पिदेश की वेवसाइक राधधानी किसाथ साथ पिदेश की खेल राधधानी होने का भी गौरब प्राप्त है किसे इंदोर को बेवसाइक राधधानी और खेल राधधानी बात करते लेते हैं मिसंद ओलंपिक मिसन ओलंपिक 2020 योजना मंतिवी फर्षन ने प्रिदेश में ओलंपिक गयंस 2020 में प्रिदेश के खलाड़ियों को विशेष्ड फिक्ट्षिक्षन के उद्दे से मिसन ओलंपिक 2020 नामक नमीन योजना को मंजूरी दिये इसे योजना की गोश्णा मुकमंतृ ततकाली मुकमंत्री स्वरासिंग चौहन ने 16 जनवरी 2013 को युवा पंचयाद में की थी मिसम ओलम्पिक के लिए मार्सलाइट वाटर स्वोर्ट्स सूटिंग का चैन किया गया है योजना में नियून्तम नौबर्स की उम्मसे चैने थी फिती विवहाववान खिलाडियों को दिया जाएगा पितेख खेल के लिए अंतराश्टी एक ख्यादी प्राफ्त फिसीक चकों को की सेवा ली जाएगा पितेख खेल के लिए चार पूरुष चार महिलाएं खिलाडी सूटिंग के लिए 6-6 खिलाडी का अंतिम चैन किया जाएगा चैनेत खिलाडी खिलाडियों को चिन्नेत विदेशी फिसीक्षन संस्थानों में दो बर्स मैंसे किसी एक बर्स दो माहे के लिए देश में चिन्नित फिसीक्षन खिलाडियों में संस्थानों में पितेग बस एक माय के उच्छे स्तरी फिसीक्षन के लिए बेजा जाएगा यूजना की क्रियार्मेंट के लिए पिटनेस टैनर, साइकलोजिस्ट, फीजियोथरेप्फिस्ट, मसाजर की नई पद भी सहजित क की जाएंगी, बात करते हैं हम लोग मत्विदेश के प्रमोग खिलाडियों के बारे में, मत्विदेश के प्रमोग खिलाडियों, यह आपके खेल हैं और इन से सम्मादी खिलाड़ी जाएंगा, तो सबसे पहले बात करते हैं होकी खेल, होकी में आपके मत्विदेश के खिल माश्टर रजोदिया, संतूराम, चाम्या लाला, असलम सेर खां, गेंदालाल, गुलाम, रसूल, सिवेंद सिंग, दुरुगवाला, पबार, सिवाजी, पबार, समीरदार, मुन्ना सिंग, मदुवी यादो, फूर्ग कप्तान, भारतिय कप्तान भी रही है, किसनलाल, एंसी यादो, महबूद खान, महबूद खान, इना मावर रह्मान, सियद इमरान अली, कबीर अनसारी, जलील अहमद, जलाउद दीन, दाउद रह्मान, कमल जीत कोर, संकल लच्मन, सुनीता चंदा, प्रयंका बानकाड खेड़े, नेहासीं, करिस्मा यादो, अब बात करते हैं कि किरिकिट से संबंदी थे, किरिकिट से संबंदी थे, आपके मद्ध विदेश के खिलाड़ी हैं, कैप्टन मुस्ताकली, विदेश में सतक लगाने वाले, पहले भार दिये थे, कैप्टन मुस्ताकली, भगवान दास, नरें धिर्वानी, संध्याग डिवाल, वेजय पीसवर पांडे सुखदा निगोडकर अमय खुरासिया हीरालाल गैगबार अमिताप विजय भागिये कुमारी राजे सुरिये डोल किया संध्याजैन मंसूर अली खान पटोदी आवेश खान नमन उजा सुईता मिस्रा असोग जद्तालियो फिरें आपके बैड मेंटर सीडी देवरस फेनो बोस सीमा बंडारी चार बार राश्टी हो बिजयता उच्छे बार उवेर कम में भाग लिया इनों पार्थो गांगोली फेरेंच और ओस्टली आउपन के डवस बिजयता हैं सरोजनी आपके छे बार राश्टी हो बिजयता हैं असोग सेंदा वी एम कपा जाल गोद्राज ग्रेट वाल ओप चाइना की नाम से पिसिद्द जाल गोद्रेज रेंकु आचार जूनियर एवें सीनियर राश्टी हो बिजयता रही हैं रीता जन जूनियर राश्टी हो बिजयता इसने कि दा मेता व पूजा सरमा प्रे आपका फूटबाल फूटबाल में एंब्रोस तरसेम हपीज पहला दहीर डी सेना राजिव सेनी सतरांज की बात करें तो रफीक खान बद्विदेश के एकमात अंतराश्टी है ग्रेंड मास्टर थे एन चंदिसेकर एन सुधाकर बावी फ्रकुष्टी आपका पप्पू यादो विसके जूनियर स्वड विजयता है गामा पहलमा किरपा संगर पटे एसी आई चेंपियंसिप में थास विजयता रहें रामचन हिंद केसरी किताब जीता है एनपी यादो दयाल यादो सुसमा सर्याम, पुस्पा विस्व कर्मा, रूपाली दोवे, खोको खेल की ख्लाडियों की बात करें तो नीलीमा सरोलकर राष्टीय चेंपियन रहें सुसमा सरोलकर, अमेड़ता अते बारि, अपढणा ते बारि पंकच देश पण्डे, नीलीमा, पोग छे बॉसकेट ब ख्लाड लिए उन्नीस भी राष्टी ये जूनल ये तेरा की वितियुकता में रज़त पतक जीता के नुमें सुबा मुपाद्याय भाविका पिंगली सत्यंद सींग रिचा मिस्रा अरुन डिसुजा जूडो की बात करें तो कमला रावत संगीता सर्मा सिध्धानन द्यादो परडी त्विस्करमा दीपक ठाकुल टैनिस की बात करें तो एस्सुरिया अगवाल हैंड बॉल की बात करें तो गुरूद दीप सिंग सबनाकुरी सी गुर्पीद कॉर्डिलन भुसु की बात करें तो साक्षी जाटो मनिश्वासकर अंकिता रेगवाल विजिश्दूर रेटे इसके फिरमों खिलाडी हैं बात करते हैं मल्कम क्या है मल्कम हरस यादो चिंतामणकस्यव यसोधा मदा पड़िया चंदरसेकल चोहान अजय वक्तारिया सूटिंग की बात करें तो भर्सा फर्मण सालीनी असंकत्त प्रियांसु पांडय कया कि की जिश्वी कि थे चंपअ मोर कुल बीव कीए अनजिली वसिष्ट सुनील केवट केवट बॉक्सिंग बात करें तो सरीतात उमर अं राजुन सीम रावत सुभम मगर्दी अनिल रजक सॉफ्ट वॉल की बात करें तो नीलू गोर्ड केतन हतुनिया पूजा पार्के सभीता पार्के सचन कस्तूरे करांटे की बात करें हुड़ो सुप्रिया जाटो निधी ननेट अजय यादो स्नूकर की बात करें तो कमल चावला अमनी कामनी सेलिंग की बात करें सेखर गर अमनब्यास सीधरा सबीर यह थे आपके मतपिदिस के प्रमुक खिलाडी और के खेल ठीक है याद रखी अब हाँ आपके मतपूर खेल पूरसका है तो आपको याद रखना है कि हम लोग 2019 का पू पूरा करेंट रहेगा वह आपका सुपरफार्ट रिवीजन के नाम से जो आपका पिलेडिस्ट सूची है उसी में डला हुआ है ठीक है मतप्देश 2019 का पूरा करेंट पियर्स तो वहां से देख लें एक पुराने आकरें इनका कोई हमें मतलब भी नहीं है ना पूंचे जा पूरा जाकर देख लेना है चलिए अब हम लोग कुछ मतप्देश के खेल पूरुसकार देख लेते हैं बिक्रम पुरुसकार इसमें एकलाग रासी दी जाती है ये रासी आपकी बदलती रहती तो आपको रासी नहीं याद रखना है करेंट पियर्स से जड़े रहोगे तो आपको रासी पता चलती रहेगी कि कितनी मिल रही लेकिन यह यहाद रखना है,् विक्रम आपका सर्व खेल पुरुसकार और मद्विधिस का पृति बस राष्टि में अंतराष्टि इस थर के मद्विधिस के खिलाडियों को दिया जाते है एक लाब पॉरुसकार यह 19 बस से कमायू के राष्टिय लादियों को दीया जाता है, विश्वामित उन पिसीख्षकों को दिया जाता है, जिनुने पांच बार्सों में कमक दो खिलाडियों को पिसीख्षित किया हूट तथा उन्हें region' फिट उगता में हांसिल करवाया हूँ, अंतराश्टी पदक बिजेता सीनिय बरग में दो लाह रुपे स्वर्ण पदक बिजेता गूँ और जूनिय बरग में आधिराशी दी जाती है कैप्टन रूप सिंग क्या है कैप्टन रूप सिंग लाइफ टाइम अचीब्मेंट यह आपका किसी भी विधा के सेवा निवित खिलाड़ी को दिया जाता है खेल बिट्टी और प्रवाश जो सी हम लोग बात कर जी चुके थी प्रवाश जो सी जो आपका खिल पुरुसकार में यह दिया जाता है मलकम के खिलाड़ी को कि अब बात कर लें हम लोग मद्विदिश की प्रमों खेल शंस्ताओं के बारे में यह संस्ता है आपका यह स्थान है उनका यह स्थापना परस है खेल एवं यूवा कल्यार विवाद यह आपका पुपाल में इस्था पीत थे इ इसकी स्थापना कभ भी खेल एंवा कल्यार बिभात की 1975 में पार्सी कलब आपका इंदोर में है इसकी स्थापना हुई थी 1890 में मद्द्ध बैड मिंटन एसोसियेशन इसकी स्थापना जवलपूर में है मद्द्ध ऑकले स्थापना हुई थी हुआ है 2006 में सकी स्थापनों है है मत्यक्तेश खेल संचाना लाइ यह भूपाल में आपका 1975 में स्थापना भी महाकॉसल महिलाहोंस पुर्षियेशन यह जबभलपुर में न्यू मत्यक्तेश बेमेन पुरोश यह बोपाल में है भूपाल हो की एसोशियेशन पुरोश यह भी सबस्सक्राइब करें पिरमों की स्धेडियू हों करें इन से डारेक्ट कुष्चन पूल की कहा है तो आपको याद रखना एस बात रप्सभीदा यह आपका भुपाल में करी स्धेडियम आपका और नेहरों तेडियम आपका इंदोर में नेधम पिसाल या इस्टेडियम आपका इंदोर में होलकर उसाराजे इस्टेडियम आपका इंदोर में है रोप सिंग इस्टेडियम दुदिया रोशनी सुविधा वाला इक्वालियर में तत्या टोपे जर्मन टैक सुविधा या आपका बोपाल में ठाकोर अरमस सींग इस्टेडि क्या है matching academy खेल- deed lut restaurant छी औक होकी अकादमी आपकी भोपाल में करकें सूटिंग आपका इसका अकादमी में आपकी वह प Social मदखम जिमनास्टिक अकादमी आपकी बज्रमें हैं मल्कम तो जिमनास्टिक अकादमी है डिपटिंग आपकी जब पूर में हैं तीरंदाजी अकादमी हैं आपकी जबलपुर में कहा है जबलपुर में याद रखना है याद की जबलपुर में तो यह था आपका मद्विदेश का खेल परीदस वाला चप्टर ठीक है क्या था खेल परीदस आंगे हम लोग बात करेंगे मद्विदेश की जो पंच वर्षी है कारिक्रम रहे हैं उनके बारे में त्रय को बारे में तो इसमें हम लोग उने लाष्ट लेक्चर में बात की थी मद्यपिदेश के खेल परिदिस के बारे में किसके मद्यपिदेश के खेल परिदिस को हम लोग ने देखा था अब बात करेंगे हम लोग पंच वर्सी ये कारक्रमों के बारे में याद रखिए आपके जिपने भी मद्यपिदेश से संबंदी चेप्टर फैतम हुए वो सभी मद्धिदेश सामान ग्यान के नाम से जो आपकी पिले लिष्ट सोची बनी उसी में डले हुए एक दो और चेप्टर बचे हुए इससे सम्मंदित आपके कम्पिलीट हो गया ठीक है मद्धिदेश पूरा मद्धिदेश में अब तक बारे पंच वरसी योजना का निर्माड एवं क्रियार्मन किया गया है योजनाओ के निर्माड के लिए मद्धिदेश में 24 अक्टूबर 1972 को मद्धिदेश राज्जी उजना मंदल का गठन किया गया था योजनाओ के निर्माड के लिए मद्धिदेश में 24 अक्टूबर 1972 को मद्धिदेश राज्जी उजना मंदल का गठन किया गया है प्यत्थम पंच वरसी योजनाओ एक अप्रेल 1951 से 31 मार्च 1956 की सूत्पात की समय तक मद्धिदेश को वर्तमा स्वरुप्राप्त नहीं था वो समय मद्धिदेश के चार भाग थे और इन चारों भागों की अपने अपनी पिथक योजनाओ थी तो जो आपकी पिथम पच्च वरसी योजना थी एक अपरेल 1951 से 31 मार्च 1956 के एस समय मद्धिदेश का वर्तमा स्वरुप्राप्त नहीं था इसलिए यहां लागू नही पिथम योजना का मुखुदेश था अर्थ विवस्था में किर्सी याधार को सुद्रणता पिदान करना था कुल योजना परिवे का 30.97 पिदिशद भाग किर्सी एबं समुदाईग विकास के लिए निजधारित किया गया था पिथम पंच वर्षी योजना की दौरान 7 मार्च 1953 को तदिकाली पिदान मंत्री पंडित जवाहलाल नहरू ने राज्ज में ग्यांदी सागर बांध का सिलान्यास किया था इस साओधी में राज्ज की आया कि सुद्ध चक्त्य वर्टी वार्षिक विकास दर पांध दसम लाओ पांच की ती सकती दूति यह पंच वर्षी योजना एक अपरेल 1956 से 31 मार्ष 1961 के भी में किर्सी के साथ उद्वों के विकास को भी फिर मुक इस्थानिये इस्थान दिय अपरेल निषयक से 31 मार्च 1966 से ही मद्ध्ध पिदेश में नियोजन का कारण माना जाता है तो याद रखिए जब दूति ये पंच वर्षी ये व्रषी ये उजना का गठन हुआ तब हमारा मद्ध्ध पिदेश अस्थितमें नहीं आया पन्छ यान खोला दैक और तित यह राष्ट ऑपनेल पंचवर्छी योजना यह जब लागु जंग उए Dr. मत्ष में युजन का प्यार मिमार्न ना गया युजन्युजना नाध मरी युजना तो पूछ लेता है कि मत्विदेश में योजना पंचवर्शी योजना कब लागू है कौन सी योजना तो तित ही है पंचवर्शी योजना से सुरू की गई मत्विदेश में इस योजना में सचाई साधनों के साथ किर्शी एवं सिक्षा पर विबल दिया गया तीसरी पंचव योजना के अंतिम दो वर्सों में फुराक्तिक संगटों तथा राजनितिक आस्थर्षता से उत्पन फुरिस्तिती के कारण अंगली पंचवर्षी योजना का निर्मार नहीं किया गया तथा इसके स्थान पर 96-67-69 कि तीन वार्षि के उजनाय बनाई गई तीसरी पंचवर्षी योजना के बाद थे को निसका समय था एक अपरेल यहजिना को 1966 में प्यारा होना था परनेतु तीन बरसबाद उनिस सो नत्र से लागु की गई यह से उजना के अंतर दर मुख लक्ष था विकास कारिक्रम को इस्थाई गती पिदान करना क्या लक्ष था चौतरी पंचवर्शी उजना क्या विकास कारिक्रम को इस्थाई गती पिदान करना इसका प्रमुक्त कारता है पर आपकी पांचव इसका समय रहा है 1 अपरेल 1904 से 31 मार्च 1989 तक इसका मैं उद्दिश था किर्शी विकास पर ध्यान के अंधित करना किया था अंगले भी बात करते हैं हम लोग छटवी पंच वर्शी होगी ना एक अपरेल 1923 से 31 मार्च required 1925 समय रहा है इसका करिसी इवं growing discrete पर अधिक जोर दी हा गया इसमें तिर आपका साथ वी पंच वर्शी हो जिया मैं ए एक अपरेल 1965 से 31 मार्च 1999 तक इसका मैं ना इस फंचो करषी में सर्वाधिक वैक करिसि इवं सिचाई पर किया गया इक अप्रेल उनिस सो नब्य वावन में ग्रामीड विकास पर चोड़ दिया गया आट भी पंच वल सी योजना में फिर आती है आपकी नौभी पंच वल सी योजना यादी एक अप्रेल उनिस सो संतानुबे से एक तीस मार्च दो हजार तर इसका उद्धिस इस्थायत के सास्ता आर्थिक विद्धी दर कुद्धेच करना समाज के कमजोर वर्गों के लिए भोजन एम पोसक आहर की विवस्ता सुनिश्वित करना था नौवी पंच वर्षी योजना के द्वरान मद्धिद्धिस में आर्थिक विकास की दर चार दसमलोग चार पिती सक थी जबकि इसी यहुदी में राष्टी विकास की वार्षिक दर पांत दसमलोग पांच पिती सक थी दसमी पंच वर्षी योजना की बात करना तो इसका समय रहा है एक अप्रेल 2000 से 31 मार्च 2007 किन्य धारित किया गया था ठीक है समग विकास दर यह रहा था एक 1997 से 2002 तक ठीक है यह आपका 2002 से 2007 पांच वर्ष का होता है इसमें दसमी पंच वर्षी योजना में समग विकास दर 7.30 लाना था साक्षा दर 75.30 लाना था जन्संक्या विद्रीद दर को 2011 तक एक दसमलोग 62 पर लाना था पिदेश के सभी गाउं में सवक्ष पेजलोग लब्द कराना इसका मुहन पुद्देश तक फिर आपकी ग्यारवी पंच वर्षी योजना एक अपरेल 2007 से 31 मार्च 2012 गरीबों के इस्तर को 38.30 से घटाकर 25.30 लाना था इसका उद्देश तक इसके साथ ही योजना था कि अंतक साक्षर्टा दर्ग को 84.30 तक प्राप्त करना था तथा साक्षर्टा के लेंगी कंतर को 14.30 तक कम करना था ग्यारवी योजना में प्यारंबिग विकास की औसत दर्ग साथ दसमलोग 6.30 करने का लक्ष रखा गया था फिर आती है आपकी बारवी पंच वर्षी सत्र तक कि विकास दर 12.30 रखी गई थी किर्सी एवं संबर्गिय चित में 9.30 और द्युक चित में 12.30 और सेवा चित में 13.75 विद्धी दर्ग प्राप्त करना इसका उद्धिश्थ था इस्तियोजना के इंत्रगत साक्षर्थ दर 11.30 साक्षर्था में लिंग भेद को सुन पितिशक तक लाना जनसक्या विद्धी दर को 2017 तर 1.22 पितिशक वार्षिक तक लाना था जीरो से च्वर्ष की आईवसंगों का लेंगन पाद 980.30 करने का लक्ष रखा गया था कुपोशन को 20.30 एबं एनिमी आपकी इस्तर को 25.30 तर लाना था मतत्त मित्तिदर को 125 सिसु मित्तिदर को 35 कुल पिजनेंदर को 2.01 करते हुए इसे राष्टी इस्तर पर लाने का लक् विकास मद्ध परीवे और पितीसत अंग किरसी इबं संबर्गी है योजना में 17,475.49 करोड और पितीसत अंग था 8.66 करोड गरामीड विकास 12,960 करोड और इसका पितीसत अंग था 6.43 करोड बिसेश शतर कारकरम 8,356.90 करोड इसका पितीसत अंग था 4.14 सेचाई एवं बाद नेंदन 27,527.60 करोड इसका पितीसत अंग था 13.64 उर्जा की बात कराएं को उर्जा में 20,592.41 करोड इसका पितीसत अंग था 10.20 उर्जा उर्जा की बात करें तो 5.64.70 करोड और इसका पितीसत अंग था 2.81 करोड इसका पितीसत अंग था 594 करूर यह था प्रिती सेतंक में 0.29 सामान आर्थिक सेवाएं 3355.99 करूर अंक था इसका प्रिती सेतंक 1.66 सामान सामाजिक सेवाएं 89,849.22 करूर वो इसका प्रिती सेतंक था 49.55 सामान सेवाएं 865.09 वो इसका प्रिती सेतंक में था 0.03 कुल की बात करें तो इत्राप का 2,1862 करूर टीप सो प्रिती सेतंक एक बार बार देख लेते हैं चार्ट के रूम में मत्विदेश की तंच परसी योजना है यह योजना है आपकी वर्स है अनमोदित परीवे बास्तविट करो प्रमुख लक्ष पिथम योजना एक इंग्यावन से 56 तक आपको याद रखना है इस प्रमुख लक्ष था इसका किल्सी क्योंकि याद रखना हो तो रख लेए ना लेकिन यह जरूरी नहीं है जरूरी है इसके प्रमुख लक्ष ट्रभी इसका पर समय हो हो रही है और दूति यह यह जना में से दितीरें ना उनीसे सट से चैसट ग्रमुक लक्ष था विकास करग्रम का इस्थाहित पांच भी यह हुजना, 1914 से 1989 जिसका प्रमुकुत देख था किर्सी, छटी यह हुजना की बाद पर है, तो 1918 से 85, किर्सी सम्मझ दिखेश्का फिर प्रमुक्ट लग ज़ता, साथ भी यह हुजना, पचासी से नब्बे पचासी उननीस उपचासी से नब्बे इसका प्रमूख लक्ष था किसी सचाहिए वारसी के उजनाय तर चली उननीस सो बानवे से नब्बे से नब्बे इसका प्रमूख लक्ष था नब्बी इसका प्रमूख लक्ष था ग्यारवी पचासी से नब्बे इसका प्रमूख लक्ष था इति आपकी पचासी उननाय जैसा कि आपको पता होगा 2017 के बाद कोई पंजवर्शी योजना नहीं बनाई गई है उसके बाद बंद कर दी गई है याद रखा और जो योजनाय था इसकी जए आपका नीती आयो आ गया अब योजनाय अस्तित्म में नहीं है तो यह थी आपकी मत्पदेश में जो प्रणाय होगी लागों उनके बाद है पंजवर्शी है जो कालकरम थे उनके बाद है आपके हम लोग देखेंगे मत्पदेश एक द्रश्टी में देखेंगे ठीक है उसके बाद आपका बचा हुगा है समसमाई ची एवं विबिल तो याद रखता हूं इसके हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं तो उसी से हो जाएगा यह करा कल्याण का इकार करम भी देखना है बस और फिर आपके जो माना अलिकास अरक्षान दीनियम बचे हुए भी हम लोगों ने देखी लिए एंटी स्पेसल जो है आपकी समेंटली हुए है सिवेल अलिक दो चैप्टर वचे हुए है मद्वदेश एक दिरश्टी में और कल्याण कारी कारक्रम की हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोगों बात कर रहे थे मद्वदेश सामान ग्यान के बारे में इसमें हम लोगों ने लाश्ट लेक्चर में बात की थी मद्वदेश की जो पंचवर्शी है कारक्रम थे उनके बारे में बात की थी आज हम बात करेंगे मद्वदेश को एक दिरश्टी में देखते हैं कुछ मातपूर्ण पॉइंट के रूम में याद रखिए आपके जितने भी मद्वदेश से संबंदी चैप्टर थे सामान ग् के नाम से जो आपकी पिले लिस्ट सूची बनी हुए है उसी में मिल जाएंगे इसके बाद आपके एक दो चैप्टर और बचे हुए तो करेंट अपेस जो आपका है वह हम लोग कंप्लीट कर चुके थे 2019 का और सुपर फास्ट जो रिवीजन के नाम से आपकी पिले की लेक्चर में डला हुगा है तो वहां जाकिट देख लेंगे और पंचवर्सी योजनाय है वी जो कुछ मत्पूर योजनाय थी मत्पिदेश की उन्हें भी देखा था तो वह भी आपको प्रोवाइड करवा देंगे तो लगभग लगग आपका जो मत्पिदेश का सामान में ग्यान था यह खतम हो जाएगा मुझे नहीं लगता है कि इससे वाहर आपके कोई भी कुश्चन जाएंगे इतना पढ़ लोग कापी है बहुत जांदा कापी है पीसी एस के लिए भहुत है किससे जानदा कहीं नहीं जाएगा आपका मत्पिदेश में द्रीश बाकी एकजाब की ठोड़ो तो सबसे पहले बात करते हैं लोग अनुसंधान केंद एवं किशिक्षंट संस्थानों की बारे में मत्पिदेश के जो अनुसंधान केंदे एव मद्पतिस नर्वन्ना पिसासने का अकादमी का है भोपाल में नेशनल टेक्निकल रिसेच और्गनाइजेशन आपकी हुजूर तहसील के विवगराम बोर्दा भोपाल में जन्जाती अनुसंदान इवंभी कास संस्थान आपका भोपाल में स्वान पिसीच चनकेंद आपका बदबदा भोपाल में नेशनल एक्टिटीट ओप फैसन टेक्नोलोजी आपका भोपाल में अटल विहारी लोग पिसासन संस्थान आपका भोपाल में यातायाद के सीच्छे संस्थान आपका भोपाल में आपदा प्रवंदन सलस्थान देश का पहला ये आपका भोपाल में वारतिय वन प्रवंदन सलस्थान IIFM आपका ये भी भोपाल में है National Technical Research Organization भोपाल राष्टी विदी संस्थान भोपाल इस्टेश्ट इस्टिट्यूट ऑफ एजूकेशन मेनेजमेंट एंड टैनिंग सेंटर भोपाल केंद्रियक्रसी अभियांध की संस्थान भोपाल राज्य सेक्षण संस्थान भोपाल उप्पुलिस अधिक्चक बीएस्पी टैनिंग ही तुराष्टी पिसीक्षण संस्थान भोपाल राजित सेक्षडिक अनुसंदान एबां पिसीक्षण परजिशन भोपाल में सेंटर पूर रिसेर्च एंड इंडस्टियल स्टॉप पर्फॉर्मस किप्स यह आपका भोपाल इस्टी इन बेल्ट सर्वेसिस पिस पिसीक्षण एब अनुसंदान पर राजियअ तकनीकी पिसीक्षण एबन अनुसंदान पर स्थान भोपाल में मद्धेश जल एबन भूमी प्रबंधन स्थान वालं एबवी आपका भोपाल में है इंडियन इस्टीट और साइंस ऐजजुकेशन अड़त प्स संस्थान बोपाल सेंटल इंटिटीट ओप एग्री कल्चर इंजीनिरेंग बोपाल एकी करत पुलिस संस्थान बोपाल भारतिय विदेश ब्यापार संस्थान बिस्वित्याल है बोपाल राष्टी यातायार प्रबंधन एवं सोद संस्थान बोपाल भारतिय सूचना पुर् ग्वालियर के कुछ मत्कून संगतनों जो संस्थान है उनके बारे में National Institute of Design ग्वालियर Indian Institute of Information Technology and Management ग्वालियर पटबारी कें? ग्वालियर Advocates Continuing Legal Education Institute ग्वालियर भारतीय परयाटन प्रयाटन प्रबंदन संथान? ग्वालियर भारतीय सूचना प्रोदुकि की और प्रबंदन संथान? ग्वालियर मद्विदेश पुह राजस सेवं बंदोगर्ष्ट फिसीक्चान सहस्थान आपका ग्वालियर उर्षन कटी बंदिये बन सहस्थान जबलपूर बी आर अमबेड़कर द्वारा संचार फिसीक्चान सहस्थान जबलपूर मद्विदेश बन अनुसंधान सहस्तान जबलपूर एकलब तीर अंदाजी अकाग्मी जबलपूर वन जी फॉरिंसे केवं स्वास्त केंद जबलपूर अंतराश्टी ये मक्का बाग ग्यहूं अनुसंधान केंद खमरिया जबलपूर कहा हैं? खमर्विया जबलपूर में है। महत्मागांदी राष्टी ए ग्रामीडविका संस्थान जबलपूर। रेडिमेंट गार्मेंट एबं फैसन डिजाइन क्लस्टर जबलपूर। नवारक चक प्लांटून कमांडर पिसिख्षान संस्थान जबलपूर। राज विज्ञान सिक्षा संस्थान जबलपूर। भारती सूचना तुरोदुगी की अभी कल्पनाग्यम बी निर्मान संस्थान जबलपूर। डॉक्टर अंबेट कर राष्टी सामाजिक विज्ञान संस्थान आपका यह है महू इंदौर। लेजर क्रें अनुसंध्भान संस्थान गॉलपूर। पुलिस वारलेस्फिसी इक्ष्ण महावित्तियाले आपका भार्ति प्रबंदन शंस्थान आई-ाई-ाई-ेम इंदौर। राष्टी असवयाभीन अनुसंध्भान केंत यह है इंदौर। आर्म्स एंड वेक्टिस सेंटर इंदोर, इंडियन इस्टिटीट ओफ टेक्नोलोजी आई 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 टी इंदोर, मद्विदेश का पहला वाइड लाइफ अवेर्नेस सेंटर राला मंदल इंदोर, पहला नर्सिंग पीएचडी सोध के इंदोर में है, वन की अनसंदार है आपका छिदवाड़ा में, मानोविकास संस्थान छिदवाड़ा, पिदेश का पहला जैन सोध दर्सन संस्थान ये आपका छिदवाड़ा में है, ड्राइवेग टैन सेंटर ये आपका है, साली मेटा लिंगा गाउँ छेदवाड़ा, संजय गांदी इवाड़ा नित तेवं, किरामीडविकास पिसीक्छन सर्ष्थान पचमड़ी, थलसेना सेक्चिक पिसीक्छन कोलेज वाकेन पचमड़ी, कपास अनुसंदान केन खरपोन, वाहन करमचारीट शीक्छन सर्ष्थान रीवा, अपराद अनुसंदान इसीक्छन सर्ष्थान सागर, फोरेंसिक साइंस लिवल्टी ये भी आपकी सागर में है, भू उपगरे दूर संचार अनुवेशन केन गुना में है, पुटोईय, डिजायन और विकास अंस्थान हरीपूर गुना में है, अनुसंदान केन आपका रतलाम में है, मद्धुदेश धान अनुसंदान केन बढ़वानी में है, मद्धधेश ग्याउँ अनुसंदान केन फवार केड़ा होसंगबाद मैं है, तुस्जी सोथ केंद यापका चित्त कुट मेnd राष्टियी विद्धूत पिसीख्चर स्थान सिवपूरी दलहन अनुसंधान केंदे, ंलाहा सिहोरण किरस्टिय का अंतराष्टिय सथ सेंटर, गन्ना अनुसंधान केंद, बुहानी नकसिंपुन, फिलाश्टिक पार्क, ग्राम तामूट एरायसेन, थलसेना का प्सीक्षन कमांड, महू में, जैविकास नारायन सेंटर फोर, एक्सिलेंस इन, हुमिनिटी, अभी इसका इस्थान गोसित नहीं किया गया, महला बाल विकास प्सीक्षन संस्थान, बैतूर, अटल बिहारी प्सीक्षन संस्थान आपके नो गाउं, चतरपुर में, अब बात करते हैं, वन wanna, फिर मुक्त संखतन संस्थान के कारया लए, या मुख्या लए, मदकश की रादत्हानी बहु पाल है, मदकश राज्ये सचिवाल है वहिव भौपाल है, मदकश राज्ये संचाल हनलाए, ए मुख्याले मुख्याला विह तो याद रखने के फिकी सफी तताफार्म विकास नेकम है 1980 में बना। जुख राज उद्यम निगम 1962 में बना भोपाल में मदवदेस लगू उद्यम निगम 1961 इसका मुख्याला ही भोपाल में मदवदेस राज बास subtitת लनेर्ं निगम टनीगम Caitlin बोपाल में मदवदेस बस्तुद्देवρग मंडल बुर्देव भोपाल मुद्ध एस हैंडलों संशाल हरण लाईग Neon मुद्ध लिपकाल मेए, मुद्ध मोछा नियात नियम清 सीर दियाकता होगा यक्रियू 29 यकशाट मोर्स मलावित्प्रेंग दिया विकास बौर बौपाल में है, मुद्ध एस समाज काल unanim मथब देश पृषड़ा बरक तथा अल्ब संक्या कायोगा ऐसे टिए हrose। मद्फद दोप खालंगत संबर्धर्दर्ग है ऐसे अमध्वो खाल और सम थेन कर्सों। कि आफते कि यहँदे नुर्थे राजय और गम नेम्ने divert सूचनायों वहीं मद पेदेश चरंविकास निगतम वहीं स्पोर्ट्स अथार्टी ओप इंडिया साइं कच्छेत्रि यह कार्या लयाद का। गाउं भोपाल में मद्पिदेश पिदूसर नेंतनबूर भोपाल में मद्पिदेश राज्य उजिना भोपाल में मद्पिदेश ओजा विकास कर्निगम का मुख्याले भोपाल में दोपत सकंगीत अकादमी भपाल, मदबदेस बख बोट भपाल, नरोँर्णया पिसासनेक अकादमी भपाल, मार्टीकला भट? भपाल मद्पिदेश बिज्ञान एबं पुरोदोगी की परिशन भोपाल मद्पिदेश मानोधिकार आयो भोपाल मद्पिदेश राज जमहला आयो भोपाल मद्पिदेश अबोगत आयो भोपाल मद्पिदेश सड़कपरिवान निगम का मुक्षाल है भोपाल मद्धपदेश राजबन विकास निगम लिमेटेट का मुक्षाला बोपाल ओध्यमिता विकास केंद बोपाल मद्धपदेश राजबी एबं फार्म विकास निगम लिमेटेट बोपाल मद्धपदेश सरम कल्यान मंदल बोपाल मद्विदेश मदर्शा बोड बोपाल नर्बदा गाटी विकास प्राधी कन बोपाल मद्विदेश राजबूमी विकास नेगम बोपाल वेवसाय परिक्चा मंडल व्यापम आपका बोपाल में है मद्विदेश एग्रो एंडस्टीज कॉर्परेशन बोपाल रेल भी बोड का मुख्याला भी भूपाल में पर है मद्विदेश लोक सिवायोग यह है आपका इंदोर में मद्विदेश बित निगम यह भी आपका इंदोर में मद्विदेश वस्तो निगम बस्तो देव निगम यह इंदोर में मद्पिदेश राजबंडा गरह निगम इंदोर, राज मुद्रणाले इंदोर, मद्पिदेश उचन्याले की खंडबीट आपकी इंदोर और ग्वालियर में, मद्पिदेश महाले का कार्याले ग्वालियर, मद्पिदेश राज्यस न्याले ग्वालियर, भू अवलेक का कार् आले हैं ग्वालियर में मद्विदेश वैड मिंटन एसोसियेशन जवलपूर मद्विदेश राज विदिक सेवा प्राधी के जवलपूर महादीवक्ता कारे जवलपूर मद्विद्धूद मंडल मुप के जवलपूर जवाहल लाल नहरू पुलिस अकादमी 1986 में बनी थी यह आपकी सागर में काहा है सागर में चलिए बात करते हैं लोग मद्विदेश में एक मार क्या-क्या है उन्हें देख लेते हैं पिदेश की पहले अंडा आकार की जेल भूपाल में हैं पिदेश की सरपितम वजट बित्मंत्री मिस्रीलाल गंगबाल ने 10 जनवरी 1957 को पिस्तुत किया था मद्वितेस के गुणा जिले में पिदेश का पहला सेक्स वरकर पुनलबास के इंद इस्तापित हुआ कहाँ? गुणा में पिदेश का पहला नरसिंग PhD सूथ के इंद इन दौर में पिदेश में पितम वहाईटा gehört वालागारन संपरक कारे आले नहीं पिदेश का पृते मैं पिदेश का पितम पेपल्लैस करी मैं हूं पिदेश में पहला अंतराष्टी मक्का एवं गेमू अनुसंधान के अंद आपका खमरीय जबलपूर में हैं। पिदेश का पिधम विसुध्यालाये डॉक्टर हरी सेंग और विसुध्यालाये के। पिदेश का पहला सेल रिज जेविखा सैंत आपका भुपाल में है पिदेश का पिथम पिसेस आर्चिक चित इंदौर है छतरपुर में पिदेश का पहला सिल्फ गाहों है पिदेश का एकमात जीवास में राटी उद्यान बंडला में है पिदेश का एकमात निर्यात उर्वर दोगेग पार्ट देवास में इस्तापित किया गया पिदेश की खुली जेट नौजीवन सिवर की नाम से गुनाव बर्दमान असुकनगर के मुंगावली में खुली गया इतिहासी धरोहर के सरक्षन के लिए पिदेश का पहला राज संग्रालय बोपाल मिस्ताइपित किया पिदेश में एक मात कुंब, संगहस्त, कमेला उजयन में आईजित हुता है, पिती 12 वरसमें, पिदेश का पिदेश का थे, पिदेश का खंडबा जिला, राजि का एक मात, गांजा उत्पादक जिला है क्या है? गांजा उत्पादक जिला है पिदेश का पिथम राष्टी उद्यान 1955 यह मुटाइगर प्रोजट 1974 में काना किसली है पिदेश की पिथम जीहिंगा है चरी वाला घाड जले में इस्ताबिल की लिए पिदेश का पहला आकासवाडी के िंद इंदोर में स्ताबित हुआ राज का पहला सामाजीग गवाली अरखवार था मदविदेश की हिंदी में पिकासित होने वाली पिथम समाचरपत दिया आपका मालवा अगवार था राज का एकमात यूनानी चिक्षाव महावित्याले बूरहानपुर में है, पिदेश का एकमात सास्किये दंट चिक्षा ले इंदौर में है, पिदेश का राज्किये पसू वारे सिंगा एकमात राष्टी उध्यान काना में पाए जाता है, आंगे चर्चा करते हैं, पहली इस्थाई लोक अदालत की स्थापना इंदौर में की गए, पिदेश में एकमात होकी छात्रवास आपका नरसिंग पूर में है, खरगोन चले में पिदेश का इथम साख सबजी विक्रिया केंद इस्थापित किया गया, पिदेश का एकमात हिल इस्थेशन पचमडी में है, पिदेश की एकमात वैंक नोट फ्रेश देवास में है, पिदेश की रितू समन्दी आंक्रे, बताने वाली एकमात वैदसालां इंदौर में है, पिदेश का एकमात रेप्टाइल पार्क पन्ना में है, कहां पन्ना, पिदेश का एकमात घड़ स्थापित किया जा चुका है मद्पिदेश का प्रिथम पर्याटक नगर आपका सिवपुरी है मद्पिदेश का जाबू है जिला एकमात एस्वेश्टस उत्पादत जिलाए पिदेश का पहला जेंडर आधारेट बजट दोजार साथ आठ में इस्तुत किया गया 26 जनवरी 2006 कुमद्पिदेश की पिथम DNA प्रियोक साला सागर में इस्ताफित की गई थी अगला है मद्पिदेश का पहला सूचना प्रोधोगी की IT पिस्विध्यारे ग्वालियर में इस्ताफित है पिदेश की राधानी भोपाल में राज का पहला संजीबनी आयोगेद विक्रेकेंद इस्ताफित है पिदेश का एकमात जड़ी वोटी बैंक पर्याटग नगदी पचमडी के पास पनार पानी में छित में इस्ताफित है मद्विध्यश जवलपूर्ट में देश का पहला बेलो डरम इस्ताफित किया गया मद्विध्यश के देवास जिले में पिदेश के पहले मोबाइल थाने की सुरुआ 2003 में की गई थी मद्विध्यश का पिथम पहला सरवव उद्याण भोपाल में इस्ताफित किया गया मद्विध्य पिदेश का पिथम आधीवासी खेल विध्याल है आपका सिहुर में स्ताबित है पिदेश का एक्मात अफिे मुत्पादक जिला मंदस हो रहा। रीबा पिदेश का एक्मात जिला है जहां सफेद सेर पाए जाते हैं। घातक पसू बीमारी के लिए वैक्चिन बनाने वाला पिदेश की एक्मात बायोग जैनीकल लैब आपकी महू में है। पिदेश का पहला पवनूर्जा फार्म धार जली के खेड़ा गाउं की पहाडियों पर इस्ताफित किया गया। पिदेश मत्पिदेश की पिथम उद्दोगिक पेवक साला की स्थाफिना इंदोर में की गया। पिदेश का एकमात रेलवी एंजिन बनाने का कारखाना बोपाल में है। पिदेश की एकमात खेल पत्ती का हलचल का नाम के नाम से इंदोर से पिकासे तूती है। मत्पिदेश की रतलाब में पिदेश का पहला अंगूर अनुसंधान के अंद बनाएगे। पिदेश का पहला डराइमिंग स्कूल इंदोर में बनेगा। पिदेश का पहला बिमार डर्फेरिंग सेंटर इंदोर में स्थापित किया जाएगा। मद्धिपिदेश में पिथम चलित ATM सेवा इंदौर में, पिदेश में स्कूल सिक्षा विवा का पहला गल्स विजीकल टैनिंग कॉलिज सिवपुरी में, गेहूं उपच खरीदने के लिए किसानों को S.M.S. से आमंटर रेने वाला मद्धिपिदेश भारत का पिथम राज्य मच्वारों के बीमा राज्य का देश में पिथम इस्थान है, राजगार जलासाय से लाव मिलना सुरू हो गया मद्धिपिदेश E-Payment देश में देश में पिथम इस्थान है पिदेश का पहला बास बगीचा भोपाल के लहान पो ऐकोलोजीकल गायडन में विद्सित किए जा रहे है बगीचे में देश बडेश से की 100 से अधिक बास बजातियों को संर्शित किया जाएगा फेलढ पचीथ बजातियों का रोपड किया रहा है पिदेश की पहली चलित अंगनवाडी जुगनु का इंदोर में महला बालविकास मंत्री श्रीमति माया सिंग ने दो मार्च 2015 को हरी जंडी दिखा कर सोभारम किया था यह उस समय की ततकालीन बालविकास मंत्री थी मत्र पिदेश की पहली मल्टी singing investigación में इस्थाबित की जाएगी मत्र पिदेश का पहला मदर मिल्क पालर हो संगाबाद जिली में जिली किया हुआ गया हिंदी चेत का पहला राज जिनाटक विद्याले बहुपाल में खोला गया मद्विदेश के मंदोर सौर में 10 मार्च 2013 को पिदेश की पहली महला अधालाद कायूजन किया गया मद्विदेश का पहला पोसंड केंद अटल बाल आरोग मिसल के तहिप नेता जी सोभास्चन्द मेडीकल होस्पीटल जबलपुर में इस्ताफित किया गया पिदेश का एकमात बालक बॉलीबॉल होस्टल नर्शंग पूर में 2000 से आरंग हुआ नरवदा नदी पर बनने वाली दुवाधाय जल्पेपात पिदेश का एकमात जल्पेपात है जो संग मरमर की चट्टानों से बनाए पिदेश का पहला संस्किती विद्याल है आपका उज्जन में इस्ताफित है मत्विदेश की पिथम खुली जिल कॉलोनी होसंगाबाद में मत्विदेश का पहला आएकर हेल्प सेंटर इंदोर में प्यारम है मत्विदेश का पहला पुलिश मेट्रो ताना हजारी हभीव गंज भोपाल में इस्ताफित किया गया मत्विदेश का पिथम भील समुधाएक रेडियो केंद भयावरा में प्यारम किया गया मत्विदेश का पहला किसान विद्ध्याय जवर्पूर में खुला गया बात करते हैं भारत में मद्विदेश का पितम इस्थान किन-किन में उन्हें भी देख लेते हैं वित्ये वर्ष जनवरी दिसंबर की गोशना करने वाला देश का पितम राज्य आपका मद्विदेश पिसन्यता के संके तक तेयार करने वाला देश का पहला राज्च है मदवदेश पजमड़ी की चंपक जील के किनारे देश का पहला सूर नमसकार पाग निर्मार दीन है लोगों को आवास की गारंटी देने वाला विथम राज्च है मदवदेश बोपाल का हवीव गंज रेलेवे स्टेशन देश का पहला निजी इस्टेशन बना देश का पहला और दुनिया का चोत्रा डेटा सेंटर फार्ट किलस्टर इंदौर में बनाये जाएगा देश का पहला माइक्रो चिप बनाने का प्लांत भोपाल में इस्थाफित किया जाएगा वो संपदा बीनियामक प्राधी केंट बनाने बाला देश का पहला राज्च बमतपिदिष महासिर मचली के किंतिल प्रिजनंस में सफलता हासिल करने वाला पितमराज्य आपका मत्पदेश काना टाइगर रजव सरकारी सुभग कर भोर सिंग बारे सिंगा हासिल करना वाला देश का पहला टाइगर रजव है जो की आपका एमपी में एसे आपका सबसे बड़ा दलन अनुसंधान के अन्ध मत्पदेश के सिहोर के जिले के अमलाहा में इस्थापित होगा मत्पदेश के रिवा की गुड़ा तैसी में देश का सबसे बड़ा अलटा मेरा सोलर पाक इस्टाप है सोले जून 2014 को मेधा प्रोजेक्ट के तहर बोपाल के ये पी होस पीटल में मेधा महला सेवा क्यांत की सिरुवात की गई यह देश का पहला वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर है लगातार पाजबर किसी करमत फ्रोजकार प्राप्त करने वाला मध्देश देश का पहला राजबर मध्देश किनर बोड गठित करने वाला देश का पहला राजचे देश की पहली सकल्ड Development University मध्देश के इन दौर में स्थावित की जाए मध्देश की धानविक नंगरी जवाकी उज्जयन में देश की पहली डिजाइन उनिवेसिटी इस्थाफित किये जाएगा। इमेल नेती लागू करने बादा मत्पिदेश भारत का पहला राज्य है। मद्विदेश की नीवा जिले में देश का सबसे बड़ा सौर उज्या सैंति स्थाफिक किया जाएगा। पिदेश की धार्विक नगरी उज्जेन विस्व में एक मात्ति स्थान है, जहां 21 जून को 190 डिगरी पलंग मगत होता है। मद्विदेश का सतफोडा टाइगर रजर्व बागूं का डिएने टेस्ट कराने वाला देश का वितम नैसनल पार्ग बन गया। मद्विदेश देश का ऐसा पहला राज्य जिसका अपना राश्ट जिगान है। मद्विदेश के आगर मालवा सालरिय गाउं जिले की सुसनेज छित में विसका पहला गौप बहारन इस्थापित किया गया है। मद्विदेश के अली राश्पुर जिले की ग्राम भावगा चंदसे का राजान नगर में इस्थापित किया गया है। पितेग गाउं का मास्टर प्लायम बनाने बाला मद्विदेश देश का पहला राच्य है। देश का पहला जलबाई परिवर्तन ग्यान प्रबंदन के बहपाल में इस्थापित किया जा रहा है। इंदोर की अनुपमा सक रायगाय अंतराष्टिय चौक बॉल नेडायक की परिच्छाउ ठीन कर इस खेल में देश की पहली अंतराष्टिय महला नेडायक बनने वाली सक्सेन। देश की पहली अंतराश्टी एक किरत परिवान जान चौंकी की स्थापना मदपदिश के बैतूर में की गई है देश का पहला राज जेजिस में पर्याटन वायू टेक्सी सेवा चालू की गई है देश की पहली भीली भासा की फिल्म फैसला की संपून सूटिंग आपकी मदपदिश के जहाबू आजले में की गई वन भीहार राश्टी उद्यान भोपाल आईएसो 9001 अनपाते 2008 आवाड पाने वाला देश का पहला राश्टी उद्यान है मदपदेश राश्टी जनसंक्या रिजिस्टर NPR के कार को भालतिय विशिष्ट पहचान परादी काई EUID के आधार से जोडने वाला देश का पहला राश्ट बन गया है मदपदेश सौरूरिजा से संचाले देश का पहला एको फ्रंडली टेलीकॉन एक्ष्टिन चार जनवी दोजार बारे को भुपाल में सुरूं हुआ किसानों के बैंक खातों में अन्यदान बोनस तथा अन्राहत रासी सीधे जमा कराने बाले मदपदेश देश का पहला राश्ट बन गया है किर्सी या आर्थिक सर्विक्षन पिस्तुत करने वाला पिदेश मदपदेश देश का पहला राश्ट है मत्वेदिस का बाला गाट जिला देश का यसा पहला जिला है जहां सर्फ बेटियां बेटियों बाले माता पिता को गहरेलू कामकास से संब्धित सरकारी आगया हूं लाइन लगने की आवसक्ता नहीं है काना टाइगर रजेव्ट देश का पहला परियाट निस्तल है जहां तेरे वेगा महिलाओं महिला है गाइड का फिसीक्षन लेने के लिए के बाद सफलता फूह कारल कर रहे हैं जावर्पो जले की परियाट नदी के तट पर ग्या ग्राम परिया परियाट में निजी छेते द्वारा राज सासन के मार्ग दलसन में देश के पहले वायोकेस विजली सैन्त की इस्तावना की गई गया देश का पहला बहुत विद्ध्याले मत्विदेश के सांची राज सेन में इस्तावित किया गया मत्विदेश देश का पहला राच्चे जिसने लोक सिवा पिदाय गारंटी अदिनियम पारित कर लागू किया देश का पहला सोलर पाक मत्विदेश की राजगर जिली में इस्तावित होगा मत्विदेश राज जिस्तर पर मानो विकास रिपोर्ट पिकासित करने वाला देश का पितम राज्जे ग्राम नियाले इस्थाफित करने वाला देश का पहला राज्च बनाए मद्विदेश बनो का फूर राष्टी एकांट करने वाला देश का पितम राज्च आपका मद्विदेश देश का पहला मुबाइल बेंक इस्थाफित करने वाला राज्च आपका मद्विदेश देश में जिला सरकार इस्ताफित करने वाला राज्चे मद्पिदेश मद्पिदेश महला नीती बनाने वाला देश का पहला राज्चे देश का पिथम मेडी को लीगल संस्थान आपका बोपाल में देश का इकमात मानो संग्राल है आपका बोपाल में भारत में पित्थम ओप्टिकल फाइवर का रखाना मर्नदीप रायसेन में इस्ताफिक किया गया मत्विदेश गेरू उत्पादन में देश में पित्थम इस्थान है देश का सरवादिक सोयावें मत्विदेश में उत्पादित होता है मत्वदेश देश में सबसे बड़ा तेंदूपत्ता वबिडी निर्मातर राच्छ है देश एबं एसिया का पहला सारे रिख के सिक्षन महावित्यार है मत्वदेश के ग्वादियर में स्थाप्यत है देश ही नहीं एसिया का भी पित्थम लेजर अनुसंधान के अंद आपका मत्वदेश के इंद सोर में इंद और में क्या है फिर से देखी विए बहुती मात्व है देश ही नहीं एसिया का पित्थम लेजर अनुसंधान के अंद मत्वदेश के इंद और में मदपदेश हिंदी भास साब में गजेटियर फिकासित करने वाला देश का पितम राज्य मानव अधिकार आयोगटित करने वाला मदपदेश देश का पहला राज्य जिलाज तरिये मानव विकास रेपोर्ट तेवियार करने वाला भी मदपदेश का पितम राज्य देश का एकमात आधिवासी सोध संस्थान केंद मदबदेश के जहागुआ में मदबदेश के जबलपुर में देश का पहला विकलांग पुनर्वास केंद इस्थापित किया गया है देश का पहला रतन परिस्कत केंद जबलपूर में स्थापित किया है देश ही नहीं बलकि एसिया का सबसे बड़ा सुयावीन सेंद आपका वच्चेंद में स्थापित देश का पहला सुयावीन वायदा वाजाराः पहंदोर में हैं देश का सरवादिक पवन चक्कियां मद्पदेश में हैं देश का एकमत चाय कादमी वहपाल में हैं देष का पहला पोरातत्य पार्क मदविदेष के दमआ जले में संगरामपूर में हैं। देष का पिथम सौरचलक टेली फॉन एक्स्चेंज तेश के सिपूरी जले के अमॉल पार्टा में इस्तापित किया गया। मद्विदेश देश का पहला कारगों हवायीत ताज्वित किया जा रहा है, मद्विदेश में. मद्विदेश की राददानी भोपाल में, देश का पहला सिंखो टोन, विक्रान सरोथ एंडर्स फर्श्ट प्यारम किया गया. भारत की सबसे बड़ी मस्जिद बैटक चमता में ताजुल मस्जिद भौपाल में मत्विदेश की राद दानि भौपाल देश का पहला नैसनल सेलिंग स्कूल पारम किया गया देवास पुलिस का अधिक्षा कारयाल है देश का पहला ऐसा आइसपी कारयाल है जिसे ISO प्रमार्पत दिया गए पिदेश के बैतू जिले की कसई गाउं गेर परमपरिक ओजा सरोत बायो मास सेंध द्वारा है उत्वादे बिजली से इस्थापित होना वाला देश का पहला गाउं है भारत का पहला रामाइड संगराल है सरकारी करीण में आरक्चन लागू करने वाला मद पिदेश का पहला राज्य मद पिदेश के जवलपूर में इस्थापित विद्दूत मंडल देश का पहला विद्दूत मंडल भहपाल एक्सपेस मपाल से दिली देश की पहली ट्रेने जिसे 2003 में आईएसो 9001 प्रिमारपत पिदान किया गया भेल द्वारा बहुपाल में संचले दो जवाहल लाल नहरू आईएसो 9001-2000 प्रिमारपत पाने बाला देश का पहला इसकुल मद्पिदेश देश का पहला राज्य जिसने रोजकारी बगता देने की विवस्ता की थी मद्पिदेश वर्स 2006 में देश की पहली साइवर टेजी का पहरम किया है मद्पिदेश ने वर्ष 1995 में देश का पहला राष्टी युवा महुस्ताव पिदेश की राध्दानी भोपाल में मनाया गया मदबदेश पोरुस नस्वन्दी के मामले में देश में पहली स्थान पर रहे मदवदेश देश का पिथम राच्य जिसने पितेक जिले में उद्देवकेंद इस्ताफित किये है पिदेश के जबलपुर जिले में देश का पहला ऐसा जिला बनने का गौरव हासिल किया है जहां मतमा कांच्छा समाधान एक दिन एवजना लागू की गई मदवदेश देश का पिथम राच्य जिसने सभी गाउं को ग्राम संपर्क नामाग वेवसाइड से जोडने में सभधा प्रात किये देश का पहला सिर्फ संग्राले राध्धानी बोपाल की निकट इस्तित भोजपूर में पिस्तावित है देश का पहला सामान वर्ग निर्धन कल्यांड आयोग मदवदेश में 2008 में गटित किया है अब बात करते हैं लोग मदवदेश में सबसे बड़ा छोटा उंचा नीचा अधिक कम मदलब जनरल नौलेज की कुश्चिन से मदवदेश के बारे में देखते हैं एसी यह का सबसे बड़ा पनीर निर्मार सायन तापका मदवदेश के खजुराहो में इस्थापित किया है एसी यह का सबसे बड़ा पनीर निर्मार सायन तापका खजुराहो में इस्थापित किया है पिदेश का सबसे उंचा इस्थान धोगड पहाड़ी पचमड़ी में ह मद्विदेश का सबसे नीचा इस्थान नर्वदा सौन गहाटी है मद्विदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है नर्वदा नदी 312 किलोमीटर पिदेश का सबसे लंबा पूल तावा नदी पूल है पिदेश से गुज़रने वाला सबसे लंबा राष्टी है राजमाई एनेच थिरी है पिदेश का सबसे चोटा राष्टी है राजमाई एनेच छेटर है पिदेश का सबसे गरम इस्थान आपका गंजबास होदा है पिदेश का सबसे ठंडा इस्थान सेवकुरी है मद्पिदेश में सर्दबादीक बरसा वाला इस्थान आपकी पचमडी है सबसे कम बरसा वाला चेत धंड है सबसे बड़ा राष्टी उत्यान कहाना किसली है सबसे छोटा राष्टी उत्यान फॉसल राष्टी उत्यान है सबसे बड़ा गरपती पितिना हिंद्धौर में जो बड़ा गरपती के नाम से जाना जाता है सबसे छोटी सबसे मोटी कोला परताप की सिंग रोली में सबसे बड़ा बहुत एक विभाग मालवा का पथा है सबसे बड़ा कोईला बंदर आपका सुहागपूर छित में फिदेश का सबसे बड़ा सिबलिंग भोचपूर मंदर का है फिदेश का मालवा छित सरवादिक ग्यांग उत्पादक छित है सरवादिक पिरसार वाला समाचार रपत आपका देनिक भासकर है मद्विदेश का सरवादिक कुपो से जिला आपका सेवपुर है मद्विदेश कम कुपो से जिला है आपका भुपाल सबसे पिदेश का सरवादिक सगहना अबादी बाला जिला भुपाल है 855 पिती बर किलोमीटर है सबसे दिख बिरल आवादी आपकी टेंडोरी में है 94 पिती, 22 पिती, 12 किलोमीटर इसे आप लोग जन गनत भी बोल देते हैं स्तरवादी सघन आवादी बाला संभाग है आपका इंदोर क्या है इंदोर छेदफल की द्रिष्टी से विदेश का सबसे बड़ा जिला है आपका छेदभाड छेदफल में सबसे छोटा जिला है आपका दतिया याद रखिए लेकिन जब निबाडी आपका जिला नया बन चुका है तो अब याद रख में 2021 की या जो नई आकड़ी आ रहे हैं उसमें आपका निबाडी सबसे छोटा जिला जन संक्या में और छेदफल में बताया जा रहा है ठीक और 2021 की जनगरना के बाद यहां करें आपकी बोक्सों में भी कंप्लीट कर दिये जाएंगे ठीक अबड़ेट छेदफल में सबसे बड़ा संभाग आपका जवलपुर है छेदफल में सबसे छोटा चंभाग आपका चंबल है पिदेश के पन्ना जिली की अजयगरत सी सबसे छोटी तैसील है छेदफल में ज़ाद रखी अब लेकिन जब से निवाडी बनाया तो निवाडी है जनसंक्या की दृष्टे से सबसे बड़ी तैसिल आपकी इंदोर है जन जाती जनसंक्या का सरवाधिक संक्रणह जहावगा में कहा है जहावगा में विदिष का सरवादिक लेंगन पात बाला जिलाए आपका बाला गार सबसे कम लेंगनपात बाला सब भार एप पिदेश का सबसे बड़ा नगत इंदोर है, सबसे बड़ा बनवेत खंडवा है, सबसे छोटा बनवेत साजापुर है, सरबादिक बनवेत चापके सागोन के है, मदपिदेश में सरबादिक पाये जाने वाला बनपसू चीतल है, सबसे कम सिचाई वाला जिला आपका दिंडो सबसे बड़ा चना उत्पादक जिला है मत्पदेश के पिसेद नगर और उनके इस्थल्यों की उपनाम देखते हैं यह आपके इस्थान दिये गए और यह उपनाम दिये गए उनकी जैसे जवलपुर को जवलपुर को हम लोग संग मर्मन की नगरी कहते हैं बेडागाट को संग मर्मर की चट्टाने कहते हैं बिन्द मुरेना को बागियों का गड़ उज्जैन को मंदिरों यव मूर्तियों का नगर उज्जैन को महाकाल की नगरी भी कहते हैं खजराओ को हम लोग सिल्व कला का तीज़त कहते हैं, भीम बैटका को हम लोग सेल चित कला कहते हैं, सांची को बहुत जगत की पवित नगरी कहते हैं, इन दौर को मिनी मुंबई कहा जाता है, सिवनी को मत्विदेश का लखनव कहा जाता है, वाला घाट को मैगनीज नगरी कह चुना नगरी, मांडू को आनंद नगरी या फिर पिर सिटी और जुआए कहते, मालवा को ग्यंगाभन्दा, ग्वालियर को तान्से नगरी कहते हैं, मेहर को संगीट नगरी, भोपाल को झीलों की नगरी कहा जाता है, पचमडी को परेटकों की कस्वग स्थल कहा जाता है पीथमपुर को भारत का डेट्राइट कहते है बुरहानपुर को गंजेणियों का स्वग कहते है खनबा खरगोन को सुनहरे जली कहते है बैदवा मद्विदिश की गंगा है पिदूसन के आधरबर चिपरा मालबा की गंगा है रिवा सफेद सेर की भूमी है इंदोर कपडों का सहर मांडू महलों की नंगरी धार भोजि नंगरी सीवपुरी परेटन नंगरी ग्वालियर किलों का रतन भोजपुर का सिव मंदे मद्ध भारत का सौमनात पन्ना डायमंड की सिटी, सागर मदपिदिष का स्वीजलेंड, सागर को क्या कह जाता है? मदपिदिष का स्वीजलेंड पैंच मदपिदिष का मोगली लेंड, भारत बवन पिदिष का सांस्कितिक कैन, उज्जेन मंगल गरे की जन भूमी, उज्जेन पवत नगरी भी है सीं हैं सी थिए कि नगर इस्थरों की सिध्धि के कारण ये आपके नगर वë स्थान और पीश्धि पाने के कारण जैसे भूपाल आपका राजजानी छेत्ते वाई जीले हैं या इसलिए एक पिसद्ध है एंदोर आपका उद्धियोग नगरी और मिनी मंबई के नाम से पिसद्ध है खजराओ कलात्मक मंदिरों के कारण पचमडी एक माद है हिले स्टेशन मलाजखंड तामे की खदाने है पन्ना हेरे की खदानों के लिए पिसद्ध है सांची बोधिस्तूप के कारण मंदसोर अफीम उतपादन के कारण एटार्सी लेलबे जंक्सन के कारण नैपा नगर काग पिसद्ध है सबसे छोट मोटी कोईला परत के के लिए पिसद्ध है वेडागाट आपका संग मरमर की चट्टानों के लिए पिसद्ध है अमलाई आपका पेपर मिट के लिए पिसद्ध है खंडबा आपका सिंगाजी का मिला लगता है है इसलिए पिसद्ध है उज्जेन आ यहां जियोती लेंगे, देवास, बेंट नोट फेस्ट, चामुंडा माता का मंदर है, इसलिए पिसद है, धार, बाकी गुफाएं हैं, वावन गजा, आदिनाथ की विसाल मूर्ती है, चंदेरी, किलावा साडियों के लिए पिसद है, मांडू, खुपसूरत महिलों के कारण साडियों की बनावट के लिए पिसद है, ग्वालियर, किले एवं मंदर के कारण पिसद है, फिर हैं पिरमुक पार्क, पार्कों का नाम है, इस्थाने, फिलास्टिक पार्क, तामोट, रायसें, पहला डेटा सेंटर पार्क, हिंदौर, देश का दूसरा महला पार्क, हिंद जए प्रोदोगी कि पार्क देपालपूर इंदॉर। जैम्स एवं जलॉरी पार्क इंदॉर। पहला आईटी पार्क बोपाल। केंदरी एक खाथ पार्क 6 स्थान परें मंद्सों और खरगोन, मंदला हुसंग बाद 6.42 बिंद। पहला पुरातत पार्क संगरामपूर प्रज्जी पार्क– इंदौर में पिस्तावें थे जैय वुर्जा पार्क रीवा पहला सार वुर्जा पार्क गड़े सफौर राजीगर मे निलेहत और प्रव्ण परक आपका देवास में कहा है देवास में ते यह तिहाँ के मतपिदेश के प्रमुक ‐ पार्क आँगे बात करते हैं मत्विदेश के नगरों के प्राचीन नाम और उनके बर्तमान नाम यह आपके प्राचीन याद पुराने नाम हो गए नगरों के तो यह नभी नयाद बर्तमान नाम हो उनके जैसे महू इंदौर को अब क्या कहते हैं डॉक्टर भीम रावमेड का नगर कहते हैं, महू को, डॉक्टर भीम रावमेड का नगर कहते हैं, भावरा, अली राचपुर, इसे हम लोग चंदसे का राजार नगर कहते हैं, भूपाल या पोच्ताल, इसे हम लोग भूपाल कहते हैं, कागनाद को, अब इसे सांची कहते है साधियाबाद इसे हम लोग मंडू कहते हैं विसबपुरी इसे हम लोग सुहागपुर कहते हैं कापित इसे हम लोग कायथा कहते हैं मलहार नगरी अब इसे हम लोग इंदोर कहते हैं इंदूर इसे हम लोग इंदोर कहते हैं इसका इंदूर पुराची नाम है और अभी बरत्मान का नाम है इंदौर धारानगरी हम लोग धार को कहते थे उज्जैन ही उज्जैन कहते हैं बरत्मान में अवंतिका यह आपका उज्जैन है अवंतिका को पहले क्या कहते थे अवंधिका दसपूर बंदसवर को कहते थे, भेलसा या वेशनगर बिदीशा को कहते थे, गोपांचल ग्वालियर को कहते थे, तिवपुरी तेवर नया नाम है जवदपूर, सिवपुरी स्तिरपूर, दिलीपनगर ददिया का प्रान नाम है, महिसमती महिसर का प्रान नाम है महस नलपुर है जू आपका नरवर का पुराना नाम है रेवा या भता ये रीवा का पुराना नाम था गणमंडला मंडला का पुराना नाम था खांदेश बुरहान पुरुफक का पुराना नाम था मांडवगड मांडू का पुराना नाम था पंचालगड पच्मडी का पुराना नाम था गौंडवाना मंडला का पुराना नाम था खजूरवाहक खजुराहो का पुराना नाम था जिजाग भुक्ती खजुराहो का पुराना नाम था हिंदपुर इंदौर को गहते थे पहले हेरीकेड एरन को गहते थे वस एक वालियर बंदेलखंड छेत था अनूप निवाड खंडवा छेत थे तुडिकर दमो छेत साजापुर साजापुर निजामत ए मसरी सहोर मुडवारा कटनी बुद्ध निवासनी बुद्ध निवासनी बुद्धनी अब आँगे बात करते हैं लोग मद्विची सरकादवारा घोसित बिवनित दिवस एवं बर्स तो यह दिवस हैं आपके यह बर्स राज इस्थापना दिवस आपका एक नवंबर को मनाए जाता है नगरीय निकाय दिवस दो नवंबर बेटी बचाओ दिवस पांच अक्टूबर लोग सेवा दिवस पच्ची सेप्टमबर महिला सित्रक्तिकेंड दिवस अठारे जून जन्चंख्या नियंतर दिवस ग्यारे मई बहुआ दिवस ग्यारे जोलाई महुआ बर्स 2011 को टैफिक बर्स 2011 को वांस दिवस तेन जोलाई करतब पर पच्ची सेप्टमबर से दो अक्टूबर तक अनरसव पितेक माहे की साथ तारीको पर्याटन बर्स 2016 को गरीब कल्यार वर्स 2016 को इसका स्कीन सौट ले लिजे और याद करते रहिए खाँ अब बात करते हैं मद्विदिश के प्रमुक सास की एक कार्यालय भवनों के नाम ये भवन का नाम हो गया एक कार्यालय हो गया मेंटो हॉल राज का पुराना विधानसवा भवन इंद्रागांदी विधानसवा भवन राज का नभीन विधानसवा भवन बल्लब भवन ए राज का सचीवा ले सत्वड़ा भवन राज संचानन ले सक्ती भवन राज विद्धूत मंदल कुविजा भवन मद्विदेश विद्धुत नियामक आयोक। परियावास का भवन राज मानाओज का रायो। पुस्तक भवन मद्विदेश पाठ पुस्तक निगम। निर्वाचन भवन राज निर्वाचन भवन। स्याम लाहिल्स मुखमंत्री जी का निवास इस्तान। गि बार राजदाने नाम भोपाल मत्पदेश की राजदानी है इंदोर को ब्योसाइक राजदानी कहा जाता है इंदोर को खेल की राजदानी भी कहा जाता है सेंगरोले को ओज्या की राजदानी भी कहा जाता है जबलपुर को सांसकेतिक राजदानी पचमडी को परियाटक राजदाने वाला गाट को मैगनीच राजदाने मेहर संगीत राजदाने पचमडी आपका ग्रेस्म कालीन राजदाने उज्जन धार्विक नरजदाने जबलपुर आपका नयायक राजदाने ठीज है ब्यक्ति दीगे ये उनकी उपना में आपादिया जैसे तांसें एनस संगी समराट कहा जाता है कालीदास को भारत का सेट्सपियर रानी लच्मिवाई को मनु कहा जाता है चंदसेकर आजासाहपूर सहीद कहा जाता है लटा मंगिसकर स्वयसामकरी पंडित द्वायका पिसादमिस को आधोनी चाणक कहा जाता है माकललाल चत्रोविदी एक भारतिय आत्मा कहा जाता है रानी अवंतिवाई रामगड की जासी की रानी है कुंजीलाल दोवे मत्पदेश के बिधी पुरस है विजया राजी सिंदिया राजमाता अहले आबाई होलकर लोगमाता देवी या देवी कुसा भाव ठाकरे भाजापा के पित्थ पुरस है असोक कुमार दादा मुनिय के नाम से राजन्द जैन भगवान रजनीस या ओसो के नाम से देखविजे सिंग को दिग्गी राजा के नाम से बाबुलाल गौण को बुल्डोजर के नाम से जाना जाता है बुल्डोजर के बाद आता है सियद मुस्ताक अली को केटन के नाम से सुमित्रा महाजन साब को ताई के नाम से अलावदीन खां को सरोध समराट के नाम से संकर लचमड को गोली के नाम से आचार के सवदास को कठिन कापका प्रेथ के नाम से संत संगाजी को मालवागा कभीर स्वय यह लचमर सिंग गौन को दादा के नाम से कुंगर चैन से मद्विदेश का मंगल पांड के नाम से कुंगर चैन सिंग को अनिल काकूर कर बिग्ज्यान को इसके नाम से जाने जात है तो यह देख लिए हम नों मत्पदेश एक दरश्टी में देख लिया है आज है मत्पदेश एक दरश्टी में हम देख चुके हैं अब आपकी जो सब करेंट पीस है तो उसके बारे में याद रख़ा हम लोगों कर चुके हैं एक पूरा 2019 का करेंट पेस्ट वह आपका सुपर फाष्ट रिवीजन के नाम से जो आपकी फिले लिष्ट सूची है उसमें मिल जाए है और 6 गंटे के करीब है लेकिन फूरा कम्प्लीट है और जो कल्याण कारी कारक्रम है यह भी हम लोग खतम कर चुके हैं मानो अपडेट जितने भी एक्ट थे आपके अपडेट कर दिये हैं लेकिन अब MPPSC में इसका कोई जानदा महत्र नहीं बच्छा हुए उच्छे जा सकते हैं कुश्चन से पता नहीं देलों क्या होता है आगे एक दो तो पूंचते रहेंगे मद्वदेश के सामान ग्यान के जरूयत नहीं और इससे जानदा आपको पढ़ने की वी जरूयत नहीं है इतना पढ़ लोगे काफी है आपका कोई कुश्चन नहीं चूटेगा याद रखिए में वसकार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं मद्वदेश सामान ग्यान के बारे में हम लोग तो याद रखिए इसमें कंप्लीट हम लोग मद्वदेश को लेक्चर खतम होने के बाद आपका कंप्लीट पूरा मद्वदेश इस पेसल खतम हो गया मद्वदेश स सामान ग्यान का जो ही आपकी चेप्टर थे वो सभी खतम हो जाएंगे इसमें हम लोग बात करेंगे मद्विदेश की योजनाय पिरमुक उनकी बारे में देखेंगे ठीक है अपडेटेट तो इससे पहले हम लोग बात करेंगे इसमें आके हम लोगोंने क्या-क्या देख लिय जल संसादन देखे थे सिचाई एवं नदी घाटी परियोजनाय देखे मिल्दा देखे जल वायू रित्व बर्सा देखे फर योद्दोग एवं व्यापार देखे उर्जा संसादन किरसी परिदेश एवं पसुपालन याद रखिए ये सभी हम लोगोंने मत्विदेश के परिपेप्ण में देखे थे वनसंपदा एवं वन जी, राष्ट्य उद्याण एवं अभ्यारन खनऩ संपदा देखली थी परिवाहन, संचार, सिक्छा के आयां, राज निटिक एवं पिसासनिक परिद리स, जन्जाधिय परिदểnश, सांस्कितिक परिद्ष चित्तकार एव सम्मान प्रमुक व्यक्तित पर्याटन एवं प्रातात्विक इस्थर इतिहासिक परिदिस खेल परिदिस पंचवर्षी जो कारिकरम रहे हैं उसके बारे में भी बात कर ली थी मद्देश एक द्रश्टी में देख लिए हम लोग है ठीक है आप लोगों को बता दे हैं जो आप का करेंट प्रेस होता है यह आपका बदलता रहता है तो इसको जांदा दिमाग में मतला आईए जब पेपर आप देंगे तब आप उस समय अपडेट हो जाए जैसे 2019 का करेंट प्रेस मैंने पूबरा बताया हुआ है और वह आपको सुपर फास्ट रिवीजन के नाम से जो कल्याड कारी कारग्रम के बारे में किसके कल्याड कारी कारग्रम जो आपकी यह उजना है कल्याड करने के लिए समाज का उनके बारे में याद रखिए मानो अधिकार संरक्षन अधिरियम 1993 और 1955 से विल अधिकार संरक्षन और जो अनुसूचित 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 जन जाती, अत्याचाय निवारन, अधिरियम 1989 है, इन तीनों को भी हम लोग देख चुके हैं, ठीक, याद रखिए और अपडेटेट रूप में देखा था, जो 2019 तक जो भी अपडेट हुआ है, उन सभी को अपडेट करके हम लोगों ने देखा था, लेकिन जैसा कि आपको प करते हैं, ठीक, कोई बड़ी बात नहीं है, तो आपका ये complete हो गया है, मद्विदेश सामान गया, इससे ज्यादा आपको कहीं पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक, तो आज हम लोग कन्यार कारी कार्क्रम देख लेते हैं, और बाकि ये सब देख चुके हैं, तो आप जाके MP TPSC Special में, मद्विदेश Special में, FBJK में देख सकते हैं, जाके, ठीक, ठीक, नमस्कार दोस्तों, तो चली हम लोग देख लेते हैं, मद्विदेश की कल्यार कारी ये उजना एवं कारिक्रम, ठीक, ग्रामीड विकास, एवं करसी समंदित, ये उजनाओं की बारे में बात कर ल मुखमंत्री आवास योजना अगस्त 2007 से लागु गए इसका उद्देश ऐसे गरीप परिवारों को अपना मकान बनाने में सहायता देना जो इंद्रा आवास योजना की परधी में नहीं आते हैं ठीक है फिर है सो जलधारा योजना यह केंद सरकार की योजना जो ग्रामीड चित्रों में फिये जलकी समस्या के समाधान के लिए दिसंबर 2002 में शुरूंकी गई थी ग्राम पन्चायतों के माद्यम से लागू होने वाली इस एवजना के अंतर ग्राम वासियों को कुए वावडी बनाने वा हैट पंप लगाने के रिए होने वाले वे का 90-30 कैंसर का द्वारा बहन किया जाता है और ग्रामीड ओंको ग्रामीड मास योंको मत 10-30-80 की कही बहन करना होता है यहीं युजना अन्यमले के दो सेंडियों में संचालित है स्वजल्धारा फर्ष्ट इसके अंतर का किसी भी गाउं को इस युजना का लाप उठाने का अधिकार दिया जाता है और स्वजल्धारा सेकेंड इसके अंतर पूरे जिले के सभी गाउं योजना में भाग लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब होती है कि पुष्जिले के आदे से अदे कहों इसके लिए सहमती पिदान करें कि इसके लिए राज सरकार का भारत सरकार इस साथ एक एंप उप्यू वास्ताप्चा करना होता है कि रहे मेरी खेती अंगली है मेरी खेती मेरी माटी उजना यह मतकदे से मैं एक अप्रेल दोहजास चौदे से रूपी गई मनरेगा के मात्यम से लागू होने वाली इसे युजना का उप्देश खेती को लाप का धंदा बनाना है युजना के अंतरगत पांच परसों में एक हजार करोड रुपे खर्च किये जाएंगे किसानों के निजी खेतों के समतली करन खेतों में तालाब निर्वाण चैसे कार इसके अंतरग मनरेगा के मात्यम से करा जाएंगे यह युजना वीजन मन रहेगा दोहजार अठारे में सामिल किया गया है इसे परहे पंच परमेसोर युजना यह युजना नौ जन्वरी 2012 से लागू गया इस युजना का उद्देश है गाउं में आधार फुस सुवधाएं सुवधाओं के उपलग देता गाउं में रोजगार के अवसरों में बिद्धी ग्राम बासियों का आर्ठिक मिकास तरह सूरजधारा अन्य पूड़ा युजना यह है युजना 2001-2001 से प्यार्म हुई है इस युजना का उद्देश अनुसुचित जाती जन जाती के लगू एवं सीमान्त क्रिस्कों को आलापकारी फसलों किस्मों के इस्थान पर लापकारी दलहनी तिलहनी खाद्यान फसलों का कि उन्नत बीज उपलब्द कराकर उत्पादक्ता उत्पादन बढ़ाकर उनकी आर्थी किस्तिधी में सुधार कर लाना है यह है युजना मद्धिश में लागू है फ्रेट खेत तालाव युजना यह युजना 22 मई 2006 से आरंव हुई इस युजना का उद्धिश धरातलिये एवं भूमी गच्चल की उपलब्दिता बढ़ा कर किसी कसमाग बेकास करना है इस युजना के हित ग्राही समस्त बरवों के कर्षक को हो सकते हैं यह यह युजना स मैंसे किसी एक मोडल के तालाव के निर्माड हुटतू लागत का पचास पितीसद अनुदान फिदान किया जाता है किन्तु इसकी अधिक्तम रासी 16,350 रुपे तक होती है यह अंगली है बल्राम ताले उजना यही उजना मई 2007 से व्यारंप हुई है इस से उजना का उद्ध इस बर्सा के वह जाने वाले जल की अधिक्तम मात्रा खेतों में रोक कर रोक कर उससे सिचाई सुविदाय का भिकास करना है बल्राम ताल की निर्माड कार की प्रग्रिती एवा मूल्यानकन के लिए कि आधार पर पातिता अनुसान्यम्न अनुदान दिये दने का प्रावद अधिक्तम 80,000 रुपे अनुसुचित जाती और अनुसुचित जल जाती के हितिक ग्राहियों को लागा का 75,000 अधिक्तम एक लाग रुपे बल्राम ताल बड़े आकार के ताला होते हैं जो 50 हेक्टर तक की भूमी सिचाई कर सकते रहे मुकमंत्री खेत तीर थे अउजिना प्यारम की गई इसी उजिना के इंतरकत किसानों को राजी की बाहर अपने प्यदिश में ही चैनित उन्नत किरसी के इंद्रो पीचेत्रों और किरसी विज्ञान केंद्रों का भिमड तत्था प्रगित्ती सेल किसानों के साथ बिशेशक्गों से महागदर्सन दिलवाय जाएगा यूजिना के विथम चैड में 16,000 किसानों को लावन मित किया जा रहा है फिर किसान मित्ती विज्ञान ग्रामी डेस्तर पर किरसक एवं पिरसार तंत की जीवन्त संबंद इस्थापित करने की दृष्टी से विश्तार सुधार कारिक्रम आत्मा के इंतर का संचालित किरसी मित्ते तिसीक्षण कारिक्रमों में पितेक दो आवाद गाओं पर एक क्रिसक में चैनित कर उन्हें क्रिसी तकनीकों और योजनाओं की जानकारी देकर इस्थिक्षण किया जाता है विभागी ये सुचनाओं से उन्हें आवगत रखा जाता है तथा भिरमड के सीख्चा एवं मेलों में इने प्रात्मिकता से आवंतित किया जाता है किसान में अपने ग्राम के लिए किसानों और विभाग की मद्दे समनबाई की रूम में सहयोग देते हैं किसानों तक सहलता से होता है फिर है किसान केड़िट कायड यूजना जिसे किसान साख पत्ति भी बोलते हैं सहकारी संस्थाओं द्वारा अपने किरशक सदसों के लिए एक अधिकतम साख्सीमा निरधारित की जाती है और उन्हें साख्पत्त जारी किया जाता है सदस इस साखवत के आधार पर आवस्चक्त आनुसार अग्यां ले सकते हैं पात्य हित ग्राही ऐसे के सक्च जो सहकारी साख सम्ती का सदस हों और किसी कारियों के लिए सम्ती से आदान रेड़ राप्त करते हूं फ्रे मुखमंत्री अनपूरा योजना मुखमंत्री अनपूरा योजना बस 2008 में कारम की गई थी इसका उद्देशा गरीवी रेखा से नीचे के परिमारों को सस्ता अनाज उपलब्द कराना इत्व योजना में गरीवी रेखा से नीचे के परिमारों नीले रासनकाड धारी परिवारों को उचित मूल की दुकानों से हर माय 20 किलोग्राम अनाज उपलब्द कराया जाता है इन परिवारों को गेहूं 3 रुपे किलोग्राम तरस चापल 4.5 रुपया किलोग्राम की दर्स पर उपलब्द कराया जाएगा फिर गोसेवक यह उजना समस्त वरगों के दार्खों के लिए गराहियों के लिए 1997 में संचालिक की गई इसे उजना के अंतर के एक ग्राम पंच्यात में कम से कम एक गोसेवक निउप किये जाते हैं यह उजना को अग्देश है ग्रामी अचलों में पसु चिकत साखी सुविदा उपलब दिकराना शिक्षिक बेरोजगार इवाओं को रोजगार के अउसर उपलब दिकराना है इसका प्रह आसरा आसरा मद्धिदेश पसु पालन विभाग द्वारा आरम किया गया यह नवाचार बे सहारा पसुओं को उपचार बा आसर के माध्यम से राहत पिदान करना आसरा के अंत्रगत आसर स्थल्फ है स्वानों की नस्बंदी एंटी रिवेज टीका करन भी किया जाता है रानी खेत उनगूलन है उजगार कोकोट में रानी खेत एक भायानिक बीमारी है जिसमें बड़ी संख्या में कोकोट मारे जाते हैं इस रोक के रोकता में तू यह उ साणगाया जाता है तरैंन अंदी साला योजना बर्स दो जार चsya से संचाले से और योजना के सभी वरगों के लिए ततां पे दैस के सभी जलों की ग्रामीट・शितरों की गोवन सी यह पसों की नसल सोधार एथु चैनिदों सलांओ एदो के नुद संतियों को प्राग्ति डेरी का एक्रम, सहकारी डेरी का एक्रम, योजना का उत्पाद को द्वारा उत्पादित दूद का उच्चित मूल पर संकलित करते हुए, उन्हें पूरे वर्स के विकल्पिक रोजगार का साधन एवं तक्नीकी सेवाएं उपलगद कराना, सहरी और भोगताओं को उच्चित मूल पर फास्चुरी के दूद एवं दुगद उत्पाद उत्पाद उपलगद कराना, इस योजना के हित गराही बेसमस्त है, ग्रामीड के दुगद उत्पाद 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 सकते हैं, जो अपने छित के दुगद संग के अंतरत आने वाले दुगद सहकारी समतियों की सदस हैं, सरफ मुकमंत्री भावांतर भुकतार योजना, मद्पिदेश सरकार खरीब 2017 से, देश में पहली बार मुकमंत्री भावंतर योजना, पूरे पिदेश में आठ फसलों, स्वयावीन, मुंगपली, तिल, रामतिल, मक्का, मुंग, उदर, अरहर पर लागू करने जा रही है, इसे वजना में इसके पोर्टल पर पंजीकत किसानों को निश्य तहुदी में पिदेश की मंडियों में विक्राय करने किये गए इन किरसी को उत्पादों पर उप्त फसलों की, जिले की उत्पादक्ता की सीमा तक नियूनतम समर्थन मूल तथा किसान की विक्रायदर की अंतर की रासी राजसरकार किसान के बेंक खाते में जमा कराएगी, इस यूजना के लिए 35 सो, तो रात में किसी सहकारी समतियां हैं, जहां ग्यहूं और धान के ई उपाजन के लिए पंजीकरन किया जाता है, मुक्मंत्री भावंतर यूजना, मुक्तान यूजना के पोर्टल पर निसुल पंजीन, 11 सेप्टम्ब्र, इस यूजना में नियत अउधी में बिक्राय करने की वज़ाए, बात के संभावित बेहतर बाजार मूल के लिए, अपनी फसल लाइसेंसी गोदाम में चार महिने रखने पर गोदाम वहंडारन पनुदान का भी प्रावदान रखा गया है, और मुकमंत्री सोलर पंप यूजना, बिक 25 सप्रेल 2017 के लिए मुकमंत्री सोलर पंप यूजना की शुरुवात की गई, इस सेवजना का मुकुद्धे उन छेत्रों में बिजली पहुंचाना है, जहां बिजली के उपलब दता नहीं है, साथ ही डीजल का उपयोख्खल सिचाई करने वाले किसानों को विद्धी जभार से बचाना विद्धुत विद्रन कंपनी के अस्थाई विद्धुत कनेक्शन की संख्या में कमी लाना डीजल पंप से होने वाले विद्धुसन को कम करना है अन्न उद्देशों में उत्पादक का बढ़ाने के लिए वागवानी की फसलों को बढ़ावा देना फुसल सिचाई विदियों के माध्यम से भूजल सरक्षन करना भी है इस योजना के तहित किर्सी कारियों के लिए किर्सकों को सोलर पंप लगाने पर सबस्टी दी जाएगी किर्सकों को 3 HP तक के सोलर पंपों में पर 90 पिती सबस्टी दी जाएगी 3 से 5 HP तक के लिए 85 पिती सब अनुदान प्राप्त होगा जबकि 5 HP से जदे चमता के सोलर पंप पर 5 HP का राज अनुदान एवं निर्धारित के इंद अंसलागू किया जाएगा योजना का लाप राप्त करने के लिए किर्शक के पास स्वयम का जल सरोत होना आवस्ट रखे जैसे कि बॉर्वेल, कुगा नदी, स्टाप, डेम फर एक किर्सी उद्धिमी योजना, मदपदे सरकार ने अगस्त 2017 में किर्शक उद्धिमी योजना, नामक एक रेड योजना प्यारम की यह योजना किसानों के बेटे एवं बेटियों के लिए एक उद्धिमिता योजना है इस योजना में सरकार किसानों के बच्चों और बेटी बेटियों को सस्ती दरों पर पांस से सोरी दस से दो करोड तक कर रेड पंद्रह पिती सत अनुदान के साथ उपलब्द कराएगी करें राष्टी एक किरसी बाजार योजना के लग्च पूरा देश एक मंडी छेत वने जिससे किसी भी इस्थान से दूर से इस्थान है तो किरसी बाजार योजना की आवाजाही का तथा बेटड़न आसानी से बक्कम समय में हो इसका सीधा लाग किर्षकों ब्यापारियों एवन गिराहकों को में सके फिर है क्या है जै किसान माफी जै किसान माफी बाजिस फरवरी दोजार उनीस को प्यारम की गई मद्धिदेश में किसान फसल रेड माफी हो जिना है स्ववारम रतलाम जिले में से पिथम चर्ण के अंतर संपून मद्धिदेश की पच्चीस लाग 49,443 किसानों के 10,231 करोड रुपे की रेड रासी माफी की गई है तो याद रखना जै किसान माफी जै किसानों की रेड से संबंदे थे माफ से और 22 फरवरी 2019 को इलागु के लिए फिर है फसल गिर्दावरी एप 2017 आतारे में इस योजना से पटवारी को पटवारियों को उनके ग्राम में के समस्त भू स्वामियों के सभी भू अविलेकों की जानकारी फिराप्त हो सकेगी और उसके द्वारा किर्षब से संपर करके फसल की जानकारी अपलोड की जा सकती है साथ ही मोबाइल पर संदेश के माद्दम से किसक को इसकी जानकारी फ्राप्त होगी फिर राष्ट्रिय किर्षी वाजार योजना इस 14 अपरेल 2016 से लाग हुए भूपाल की करौंदी मंड़ी से फिरारेम होई थी त्रेड दीन दयाल वनचल सेवा 20 अप्टूबर 2016 से सुदूर वनचलों में विभिन प्रिकार की कार्क्रमों बा योजनाओ को लाभ बनवासियों तक पहुँचाना है इसका उद्दिश प्रेफ प्यधानमंत्री फसल वीमा योजनाओ ये 18 परवी 2016 से फिरारम की के सिहोर से फिरारम सोबारम हुए था प्राग्दिक आपदाओं के कारण फसल नष्ट होने की स्कितिती में किसानों को आर्थिक साहता इवं वीमा रासी उपलब्द कराना याद रखना अठारे परवी 2016 से सिहोर से फिरारम हुई थी फिरानमंत्री फसल वीमा योजनाओ फ्रेफ परंपरागत क्रिस्टी विकास योजनाओ 2015 सुले में आर्गिनिक फार्मिंग को बड़ावा दिना है इसका उत्यश्ट फिरे माइक्रो इर्रीगेशन योजनाओ इसे चाही सुब्दाओं का विस्तार से संबंदे थे 2015 सुले में इस्टाट हुई फिरे मुकमंत्री खेत सडक योजनाओ एक जन्मड़ी 2014 से किसानों के घर से उनकी खेतों तक सडक बनाना जिससे किसानों को उनकी खेतों तक पहुँचाने में सुब्दा होती है इसके इंतरवित मन देगा योजना की मर्डूरों उसे काम कराया जाएगा अधिर है मुकमंत्री मंडी हमबाल एवन तुलावट्टी सहायता योजना वी दुछार आठ में सुरू की गई थी पिदेश की किर्शी उपट मंडी समतियों मैं अनुग्यप्तियों हमबाल एवन तुलावट्टी के उद्धान हे दुए फिर है जल्दी पिविजना पुर कुरान नाम इसका मोबाइल आंगनवाड़ी योजना 2007 में शुरू कि गी मचवारों को विहन विभावों की योजनाओं का लाप पूतलब्द कराना है इसका उद्धिस जल्दी प्योजना का प्रे मद्धिदेश ग्रामीड अजीविका प्रियोजना दो जून 2004 को इस रूम कि इसलिए ग्रामीड इस्तर पर आजीविका के सतत अउस्सर्विक से कराना है प्रेग अंगली है गोपुल ग्राम योजना 25 सेप्टमबर 2004 से राज सरकाद द्वारां प्यदेश के गाउं को गोपुल ग्राम में परिवर्दित करना है इस पूल दिस स्वास्त से विरकायोजन अनुदान पर स्वास्त भीमा महला सिल्पियों एवं सिल्प पुनकर परिवारों की बेटियों के लिए निसुल्क उच्छ से इक्चा की विवस्ता की जाती है तरह आवास साहता योजना 11 सेप्टमबर 2013 को ग्रह निवास से बाहर महविद्याले इ नेमित प्रवेश लेकर अध्यान विद्यारतियों को आवास साहता करना है फ्रैक कारीगर सौरोजगार योजना जून 2013 से मत्प्रे सरकार द्वारा इस योजना में 10,000 रुपे तक की एकाई के लिए 5,000 रुपे तक मार्जिन मनी साहता और सेश रिडरासी 5,000 तक बैंक को देव याज के लिए 130 अनुदान 500 तक भी आ जाएगो अब बात करते हैं लोक स्वास्त इवन परिवार कल्नियार से संब्दित योजना जून दीन दयाल अंतियोतर उप्चार योजना राज सरकार की योजना है सेक्टमबर 2004 में लागू की ग बीमारी की अवस्था में निस्सो रूर के सेवा पूर सेवाएं जाच वह लाच अपलब दिखराना यह सुब्दा किवल उन मरीजों को अपलब दिखराए जाती है जो सरकारी अश्पतालों में भलती होते हैं अनली है जन्नी सुरक्षा योजना जिस योजना का उदेश मह कामी लाना है यह सत्पिती सत केंद फिर्या विजित की उजना है कि 2005 में राष्टी ए गरामीड स्वास्त में सन के अंतरगत लागू भी यह यह उजना मत्प्रेश है देश के सभी राज्यों केंद सासे प्रेशों में लागू है अंगली है देन्दायल चलित अस्पताल योजना मोबाइल हेल्ट के लिने 26 माई 2006 से प्रेश्यों की गई इस यह उजना कव देश के सुदूर आधिवासी अंचलों में गुर्वत्ता पूर्ण स्वास्त सेवाएं पहुंचाना है योजना के अंत्रकत एक चलित बाहन में डॉक्टर, नर्स, इस्टाव, आवस्यक उपकरण एबं दवाएं उपलब्द कराएं यह बाहन आधिवासी छित्रों के हाट पाजारों एबं गाउं में सभी वर्वत के लोगों को निसुल्क स्वास्त सेवाएं उपलब्द कराता हैं जैसे उन्हें किसी भी समय अस्पताल पहुंचाया जा सकता है फ्रिसोती के पुरूपा उपरांग दोनों की स्थितियों में आपात काल में यह सेवास्तियों को उपलब्द है इसके अतरिक्त दीनदाल उपाद उप्चार योजना के हित गराहियों वा बीमार बच्चो को यह भी सुबिद्या उपलब्द है कि फिर एकों से संजीवनी संजीवनी 108 उद्देश से पिदेश के जन सामाने के लिए घर से अस्पताल वा अस्पताल से घर जाने तथा आपात इस्थितियों में संभवचित से सेवाएं जिसमें जीवन रख्चक सेवाएं भी सम लेते हैं तुधित रूप से उपलब्द करने कि पियोजन से 108 जो एक केंद्री है कॉल सेंटर द्वारा नेंते थे इसका टॉल फी नंबर है 108 ठीक जाब रखना फिर जन्नी सहीव की उजना मत्विदेश में यह उजना 2006 से लाग हुए यसे उजना का 30 गरीवी रेखा से नीचे के परिवारों की महलाओं वा नवजास सिस्वों को आप्र पात सेवा दान करना है आंगे बात करते हैं इसी यह उजना की विशेष्टा आया है इसमें सरकारी अस्पिस्तालों की बजाए निजीच सेवा पिदाताओं का सहोग लिया जाता है इस यह उजना की हित गराही बीपी एल परिवारों की गर्रवती महलाएं एवं बीमार यह भारत सरकार की स्वास्ते मंत्राला द्वारा संचालित एक महत्त्वा कांची स्वास्ते उजना है पांच अपरेल 2007 से साथ वरसों की अउदी के लिए लागू किया गया यह उजना बैसे तो संपून भारत में लागू है किन्तु इसका विशेष्ट केंदीकित इसका उद्देश है भारत की गाउं में निवास करने वाले लोगों को आसानी से सुलव कम खर्शवर प्रभावसाली एवं विश्वस्निय स्वास्त सिवा उप्लव्द कराना है कि रहे जन्नी सुरक्षा यूजना जन्नी सिसू सुरक्षा का रक्रम किया जाने का मुख प्रभती महिलाओं एवं नौजा से सुँ जनम से तीस दिन तब के लिए निसुल्क सेवाएं जेकित सा सेवाएं को लफ्द कराना है कि फिरे मुकमंत्री वाल हिदय उप्चार योजना पिदेश हैसका। पिदेश में मुकमंत्री वाल उप्चार योजना 14 जुलाई 2011 से फैरम कीगे यसे उजना के इंतरगत गरीवी रेका के नीचे जीवन या अपन करने वाले फरीवारों के 0 से 15 वर्ष के बच्चे तथा ऐसे परिवार जो गरीवी रेका के नीचे पंजी वद्ध नहीं है और अपना इलाज करा पाने में सक्षम नहीं है वे इसे उजना के पात होंगे एसे बच्चों का हेदय रोग से सम्मंदिर सास किये एवं अधीकर निजी चेक्ष सालाओं में निसुल्ग उप्चार किया जा रहा है इस हेतु पिती पिकरन अधिक्तम एक लाग रोपी की स्वेकिती पिदान की जाती है ठीक है अब यह अंगली है मंगल डिवस योजना कौनसी मंगल डिवस योजना यह योजना दोजार साथ आठ से में प्यारम हुई इसका उद्दे से आंगनवाड़ी केंदों वर बच्चों की उपस्तिती बढ़ाना सुरक्चित फेवसव मात्यवम मात्वा सिसुमित्ति दर में कम लाना किसी वालिक आउं की उचित देखवाल करना इसके नतर क réfl मंगलबार को गोध भराई दो तैया मंगलबार को अन्र पैसनव मंगलबार को जनम दिवस काहिक्रम से शेटल मंगलबार किसरी वालिकर된 दिवस के रूम में मनाए जाता है अंत्रा योजना का फ्यारम 15 अगस 2017 को मत्विदेश स्वास्त विभाग द्वारा किया गया है इसका उद्देश है बच्चों की जनम में अंत्रा लखने बढ़ती हुई जनसेंख्या को रोकना ठीक फिर है थर्ड मील टिफिन इस योजना के अंत्रकत अती कोपोसित बच्चों वो गिद्ध्याले की ओर से उनके घर रात का टिफिन पिदान किया जाता है यह योजना अटल बाल आरोग मिसन के अंत्रकत संचाले थे फिर है बाल संजीबनी अवियान मत्विदेश सरकार वर पिदेश में बच्चों को कोपोसन से बचाने एवं उसके निदान हेतु वर्स 2001 से वाल संजीबनी अभियान चलाया जा रहा है प्रोजेक्ट मुसकान मत्विदेश सरकार वर पिदेश में महलाओं यवं बच्चों में कोपोसन मात्य मित्ति दर सिथ इवं एणीमियाा को कम करने के उत जिस से विदेश के सभी जिलों में प्रोजेक्ट मुसकान चलाया है इसके अंतरका स्वास्थ जाच एवं उप्चार सिविर आयुजित किये गए इन स्वास्थ सिविरों में चीरों से 6 वर्स के सभी बच्चों, किसोरियों, किसोर बालकाओं, गरबती महलाओं के सम्मंदित, रोगों का परिच्छन बाउप्चार की वेस्ता की गई है अंगली है ममतावियान मतपदे सरकार की स्वास्थ विभाग द्वारा अप्रेल 2013 में यूनिसेप और HNHRM National Rural Health Mission की सहयोग से ममतावियान का सोबारम किया गया मतवियान मातेवं सिसु स्वास्थ की सुरक्चा ये तू चलाया गया अभियान है जिसकी विराण डैमेश्डर है अविनेत्री माधुरी दीप्चित ये अभियान मतवियान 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 मत रस्त वच्चों ये महलाओं के कोपोसंड में तीब गती से कमी लाना है तरह अनमोल एफ अनमोल एफ के देश सरकार ने गरभपति मत महलाओं बासिसुओं के स्वावस्त की सुभिदा को सुनिश्यत करने के लिए अनमोल एफ का सुभारम 25 मई 2017 को किया सेपके माद्यम से गरभ प्रति माता बस सिसू 24 माय तक का सिसू के टी का करन पर ओनलाइन नजर रखी जाएगी रहा आईश्मान मद्पिदेश निरामय युजना तो एक 23 सेप्टमबर 2018 से आईश्मान भारति युजना का प्यारम हुए पिदेश में यह युजना आईश्मान मद्पिदेश निरामय के नाम से लागू हुई कि वेज है युजना का उद्देश गुडवत्ता पून स्वास्त सेवाओं की पहुंच निर्धनभग की लोगों तक सुलब कराना बनाने के साथ स्वास्त सुगदा कभच उपलब्द कराना है युजना में पिदान मंत्री जन्रहों के जन्रहोग युजना में स माजिक आरथिक जातीगल्य कीर में चिन्नेत लोगों को मलेगा मद्पिदिस में समग्ग और सबल खित ग्राहियों को भी इसका लाम मिलेगा फिर निसुल्क डाइलेसिस योजना इसका प्यारम 2016 से हुए है पिदिश में समस्त जिलों में निसुल्क डाइलेसिस उफचार की सुपलब सुपलब उफलब तकराना है इसका फिर ललीमा लालीमा अबियान एक नमंबर दोजार सूले से पिदेश में बच्चों वालिकाओं उमहलाओं को एनीमिया रोक से मुक्त कराना है फिर है मुक्मंत्री बाल स्रेवन उपचार योजना दोजार पंद्रे सूले में पांच वर्स तक के समस्त जन्मजाद स्रेवन वादित बच्चे एवन विशेश परिष्टिती में विशेश चिकित्सक के अभीमत के उपरामत अधिक्तम साथ वर्स तक के हित गराहियों को उपचार पिदान करना है फिर है ममता वियान 2015 में सुल है मत्पिदेश में मात्त मित्ति उदर सिस्व मित्ति उदर कुल पिजनाजदर में इस थरता लाना है इसका मुख उद्धिश चलिए अंगला है केंसर केमो थेरीफी योजना ये पांच परविदी 2014 से लाग हुए सभी जलों में केंसर केमी केमो थेरीफी यूनिट इस्थाबित की गई जिसमें 19 फिकार की पित्ती केंसर वस्तियां उपलक्त कराई जाती है प्रह दीन द्याल अंतिवदर उफ्चार योजना ये 25 सेप्टमबर 2004 से फ्यार में के देश में गरीवी रेका से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों पुन्ने सोल्क उफ्चार एवं जाज की सुगदाय उपलद कराना है प्रह अटल विहारी वाजपेई बाल आरोग एवं पोसंड मेशन ये 2010 से फैरम है बच्चों में व्याप्त को पोसंड की रोग थाम तथा पांच बर्स के बच्चों की मित्तिव दर्व को कम करना है प्रह मंगल दिवस ये उजना अपरेल 2007 से पोसड हाहर ये उजना के इंतवर नवीन कायकरम करमसा इथम मंगलवार को गोद बराई दूतिय मंगलवार को अनपेसा प्रासन इतिय मंगलवार को जनम दिवस कायकरम चतुर्थ मंगलवार को किसोरी वालिका दिवस के रूम में आईजित किये जाएंगे तरह अब बात करते हैं महला ससक्तिकर्ण संबंधी योजनाओं के बारी में लाडली लच्मी योजना समारी में बालकाओं के पितीर शाकारात्मक और धारना का विकास करना रासासत्म बालकाओं के सेक्षिने एवं आर्थिक किस्तर में सुधार करना और उनके अच्छे वविस्गी आधार से ला रखना बालकाओं का लिणरपा सुधारना बालकाओं का उत्तम स्वाष्ट सुनिश्चित करना है पात पिता है तो यह उजना एक जनवरी 2006 के बश्चाद जनव लेने वाली उने बालिकाओं के लिए जिनके माता पिता ने दो जीविद बश्चों के रहते हुए फरीवार नियोजन अपना लिया है वालिकाओं को आंगर बाड़ी के अंद में पंजी के थोना चाहिए उनके माता पिता आयकर दाता नहीं होने चाहिए ठीक है वित्तिय वर्स 2016-17 में दिसंबर 2016 तक 220,125 वालिकाओं को लाभान विद कर 596 करोड रोपे ब्या किये गए लाडवी लच्चमी योजना को अब कानूनी डूप दे दिया गया है मद्विदेश विधान सवाने 26 जून 2008 को मद्विदेश लाड़ी लच्चमी वालिकाओं करोड़ी सांविदेयां थे 2018 पारित किया है फिर बात करते हैं ओसा करन योजना ओसा करन योंजना यह योजना उच नियालय के निर्देशा नुसार गहरेलू हिंसा दिनियम 2005 के सगन प्रिचार प्रिसार के उद्देश से सुरू की गई मद्पिदेश आसन के महिला एबं बालविकास वेवाग द्वारा संचाले थे योजना है जो बरस 2008 में प्यारम की गई यह योजना गहरेलू हिंसा सारे रिकमान से भावात्मक आथिक दुर्वेभार आदी रूपों में से पीड़ित महिलाओं की सायता के लिए है फिर है अंगली है मुकमंत्री महिला ससकती करन योजना यह योजना सेप्टमबर 2013 में पिदेश के सभी जिलों में एक साथ लागू किया गया यह योजना एक वीकेंद्री के त्योजना है जिसका संचालन जिला इस्तर पर जिला कलेक्टर की अदिश्टा में गठिश संती द्वारा किया जाता जिलाश्तर पर पिचार पिसार की माध्यम तथा इस्थानिय समाचार पत्रों में बिग्यापन की माध्यम से पात महिलाओं के चैन के लिए आविदन पत्त आवंतित किये जाते हैं आपात इस्तितियों की महिलाओं को आर्थिक रूप से आत्न निरभर बनाने के लिए यह बनाई गई जिसमें वह अपना तथा अपने बच्चों का भरन पोसन कर सकी फ्रेट तेजस्वनी ग्रामीड महला ससक्ती केंड योजना यह योजना 2006 में लागू की गई इसका मुकुद्देस है महलाओं को नवीन एवं सम्मुननक आजीविका की साधन उपलब्द कराना फराने ही तुलभू बित उपलब्द कराना और इसके लिए स्वेम सहायता सम्मुवों की इस्तापना करना है ठीक आँगे बात करते हैं यह योजना मत्पदेस के कुल छे जिलों भालाघाट, डिनोरी, मंडला, पन्ना, चतरपु, टीकमगड़ में लागुए फर एक गोरवी केंद का सुभारम मत्पदेसरकार द्वारा महलाओं के सम्मान और संदक्षन की दिसा में बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, अभियान, मुकमंत्री करन्यादान और लाडली लेक्षमी जैसी अभीनाओ योजनाओ के बाद अब एक और महत्पूर कदम के तहट 16 जून 2004 को, 16 जून 2004 को 16 जून 2004 को, राजजानी भोपाल में देश के पहले एकिकरत संकट समाधन केंद One Stop Crisis Regulation Center गौर्वी का परम किया गया इस पिथम गौर्वी केंद का सोबारम बोपाल के जैपिकास चिकित साल ले में पिख्यात अभीनेता आमेर खाने किया है वो SEC के तहट इस्थापित गौर्वी केंद मत्विदे सरकार एवं EXCIN-AIR की सयुक्त कार गया जजना है गौर्वी केंद में मुक्रोप से हिंसा और बालातकार की सिकार महलाओं की मदद की जाती है आंगे बात करते हैं स्वागतम लच्मी योजना महलाओं के समान सुरक्षा और कल्याण के पिती पिती पद्दे मुद पिदेश सरकार ने महलाओं की सुरक्षा की दिशा में एक और कतम बढ़ाते हुए स्वागतम लच्मी योजना का सुभारम कीया है पिदेश के मुकमंतरी स्री सिवरास सिंग चोहन ने 24 जनमरी दटकालीन मुकमंतरी सिवरा सिंग चोहन ने 24 जनवरी 2014 को अंतराठी वालिका दिवस के अवसर पर राजधानी भुपाल के रवेंद भवन में महिला एवं बालविकास विभाग की इसे युजना का सुबारम किया है राज सरकार की इस युजना के तहित महिलाओं को अब जनम से जीवन के अंध पड़ाओ तक सरकार की उसे सुरक्षा उसुगदाएं मिल सकेंगी स्वागतम लच्चमी युजना नामक इस कारक्रम में माता की गरव मिपल रही नवजात बिद्ध्याले एवं महा बिद्ध्याले जाने वाली शात्राएं गहरेलू कामकाज एवं सैमिक महिलाएं इत्याधी लक्षन सामूर सामिल होगा इस समूर में इसके साथी चिकित सालाय में वालिका जनम के बाद जच्चा बच्चा का स्वागत मेधावी वालिकाओं का सम्मान उत्कृष्ट कार करने वाली महलाओं को पुरुथसान महला जन पतिनी धियों का सम्मान संबेद दन सील पूरसों का सम्मान साला महाविद्याले योजना के महद पूर्ण अंग होंग, अब बात करते हैं आगे, बेटी बचाओ योजना, 2015 दो कंदर्ध में बेटी बचाओ अभियान मुखमंत्री शिरी सवराथ सिंग, बेह द्वाव को दूर करना इस योजना का मुख उद्देश है तरह सोर्या दल मत्पदेश महलाओं और बालिकाओं के विरुद हिंसा अपराद उत्पीडन योन सोसन की घटाओं पर अंकुस लगाने के लिए सोर्या दल इस योजना के तहद वित्तियवर्थ 2015 सूले तब महला हिंसा मुक्त ग्राम बनाने की दिसा में वन इस्ट ऑफ क्राइसिस के इंद की रूम में काल करेंगे सोर्य दल को मार्च 2015 में टाइमस ऑप इंडिया अबॉड प्राप्त हुआ है याद रखिए एक एड़ बोकेसी एंड एंपायर मेंट राज में 20,204 शौर दलों का जैसी कुरोतियों से पच्चों का सारीरिक मानसिक बौद्धिक एवं आर्थिक ससत्ती करण बादित हुआ है इससे बालक एवं बालिकाओं का उनके कई अधिकारों से वंचन हो जाता है मिलीनियन डवलमेंट गोल गरीवी उनमूलन तुरात्मिश सिक्षा का सार भौमी करण लेंगिक समानता को बढ़ावा देने बच्चों के जीवन की सुरक्षा महला के स्वास्त में सुधार को प्राप्त करने के लिए बाल विवाय को सून करना आवस्यक है लाड़ो अभियान के न्तगत 81,724 बाल विवाय संपन होने की पूर्ट परामस समझा इस से रोके गए 16,361 बाल विवाय स्थल पर रोके गए 170 प्रिकरन थाने में दर्च कराए गए पिधान मंत्री जी द्वारा लाड़ो अभियान को वर्ष 2014 के पिधान मंत्री लोक सेवा उतकरष्टा प्रोष्ट का अरधे सम्मान किया गया है फिर है कौसलिया योजना महिलाओं के कौसल संब्रधन है तू इस योजना में दो लाक महिलाओं को पिती वर्ष अल्व कालिंग कौसल पर सीक्षन दिया जाएगा महिलाओं के सम्मान सम्मान समानता सुरक्षा सहभागता ससतिकर उनेपं तट विकासे चाहीया यह यह 1898 जिलों में लागु होगी मुखमंत्री निकाह योजना अंगलिय है मुखमंत्री निकाह यह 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 1 अपरेल दोजार चैसी लागु है, गरीब जरूरत मंद्र निरासित निर्धन पूसलिम परिवारों की विवायों के कन्या विद्भाप परी वक्ता परिक्तित्ता कि निकार हेतु 25,000 रोपे की आर्थिक साहता राज सरकार देगी पर है सौभाक वती कन्या विद्भाप परिक्तित्तु आर्थिक साहता है पर जवाली विद्भाप परी विद्भाप के कुप्ता कान मूलन करना है याद रखी वेस्त्य वित्ती के उन कुप इथा का उन्मूलन से संबंदे थे जवाली योजना 1992-1993 में शुरूं की गई थी ग्रामीड चेत्रों में गरीवी रेका से नीचे जेपन यापन करने वाली महलाओं को बेहतर चिकित सा उपलग्द कराना है इसका मुकुद्दिस फिर पंचे धारा योजना एक नवंबर 1991 से फ्यार में ग्रामीड एवं आदिवासी चेत्रों की महलाओं का कल्यार एवं विकास करना है यसे योजना में ने मिलकेत 5 योजनाय सामिल है आयुसमत्ती योजना कल्व बैक्च योजना ग्राम योजना सामाजिक सुरक्षा पैं सावित्री वाई फूले स्वम साहयता सम्भू योजना ये 27 जून 2015 से सुरू है गरीवी रेका से नीजे जीवन यापन करने वाली अनुसुचित जाती की महलाओं को नए विवसाय की स्थापना ही तो रेडव पलब्द कराना कराया जाता है अंगले मद्पदेश बिद्भा पुनर विवाई ये 28 से सुरू ही मद्पदेश में विद्भाओं के पुनर विवाई हे तुए ठीव फिर मुकमंत्री कन्या अविभावक पैंसन योजना अपरेल 2013 से ऐसे दमपती जिनकी केवल एक कन्या है तथा उनको संतान के रूम में कोई पुत नहीं है और वो आएकर दाता ना हो तब उस दमपती में किसी की आयू साड़ वर्स हो तो पांसो रुपे पितीमाय पैंसन मिलेगा ठीक है अब बात करते हैं अन योजनाओं के बारे में अन योजनाओं रुक जाना नहीं योजनाओं ये राजसासन ने 28 मई 2016 को राज्य मुक्त सिक्षा परीशद के रुक जाना नहीं योजना के क्रियानवन की स्विक्षिती पितान की है योजनाओं से समंधित आपिड़े वार्सिक परीशद कप्षा दसवी बार्वी में अनुत्रेन विद्ध्यारतियों का डाटा परीशद के इन समंधि जानिकारी आदी माजमेक सिक्षा मंडल ओपन स्कूल बोर्ड के सास्ताजा करेगा लोग सिक्षट संचाला नाले योजना के क्रियानवन में आवस्षित समानवय सहो करेगा फ्रेक ग्रामय उतर से भारत का होदय अभिया 14 अप्रेल 2016 को बाबा साहब डॉक्टर भीमराओं मेडकर के जनम देवस पर उनकी जनम स्थली मद्पिदेश के महु महु से पिधान मंतरी नें मोदी द्वारा सामाजिक समरस्ता पंचैती राज की मजबूती गाओं का विकास और किसानों की प्रगिती के लिए ग्राम उदय से भारत उदय अभियान की सुरुआत की गई इसे उजनम में सामाजिक समरस्ता कायकरम ग्राम के सान सपा ग्राम सपा की बेठा कायवजन किया गया डॉक्टर भीमरा मेडकर की 125 भी जैनती मनाने के लिए आयवजित 11 दिन किसका अक्रम का समापन 24 अप्रेल 2016 को जार के अंड के जमसेद पूर ग्राम सभा का आयवजन करके किया गया गया अंगली है दिन दयाल रसोई योजना कौनसी दिन दयाल रसोई योजना मद्पदेश सरकार द्वारा गरीवों हितु दिन दयाल रसोई योजना का सभारम साथ अपरेल 2017 को ग्वालियर से किया गया इस योजना के अंतर गरीवों को मात पांच रुपे में भर पेट भोजन दिया जाएगा यह योजना के देश के 59 जिलों मैं से 49 जिलों में मुख्यालयों में लागू किये लेकिन अब 52 जिले हो गये 2019 में यह बात करता हूँ अक्टूबर एक अक्टूबर 2018 को 52 जिला निवाड़ी बन गया है ठीक है फिर है आनन्दम योजना 14 जन्वड़ी 2017 को निर्धन और जरूरत मंद्र व्यक्तियों की सहायता ही तुँ आनन्दम योजना प्यार्ण के लिए मद्धिस को आदुतिये पहल को आनन्द विभाग द्वारा संचा आनन्दम योजना के तहत आर्थिक रूप से मजूद ब्यक्ति जैकित साडी कंबल वर्तन वस्तियादी वस्तू निर्धन लोगों को दान कर सकेंगे राज सरकार ने पितेख जिले में ऐसे स्थान नियत किये जहां आर्थिक रूप से संपन ब्यक्ति गरीब ब्यक्तियों क तो सेक्षा से काम करने वाले स्वयम से भी वो आनन्दक नाम दीया गया संदर्व में आनन्द सव इक्कीस से चौदे से नीचे जीवानियापन करने वाले परिवारों की महलाओं को निसुल्क एल्पी जी कनेक्सिन उपलब दिखराई डी अमले हैं मातुझे प्रणाम योजना मत्पदेश खेल एवं युवा कल्यार बिभाग बारा अपरेल 2017 में सुरूपी गई इस युजना का मुख्ध देश प्रणाम युवा युवतियों में देश भक्ती देश की सीमा सुरक्चा के पिती जागरिती लाने राष्ट के पिती समर्पड पसाहस को जागरित करने तथा युवाओं को सेना बांतराश्टी सीमा पर सहने करती विदियों से आउगत कराना है पोस्ट मैन मोबाइल एप मद्विदेश डार्ट प्रिभाग ने लोगों की सुविदाओं को द्यान में रखते हुए डिलेवरी टाइमिंग और अपडेशन हेतु पोस्ट मैन मोबाइल एप की सुरुगात किये मई 2017 से अपना थाना अपना गाओं योजना मद्विदेश में अपना थाना अपना गाओं योजना की सुरुवात 9 अपरेल 2017 को वेडागाड जबरपुर पुलिस थाने से पुलिस द्वारा की गई यह देश का पिदेश का पहला पुलिस थाना है जहां ऐसी योजना सुरुवात की प्रहें डिजीटल नाकिया योजना की सुरूए 14 जनवरी 2017 को वितमंत्री जैन्त मलेया ने इन दौर्म में की थी मद्धिदेश में वितमंत्री तपत्त कालीन थे इसे योजना का उद्धिश लोगों के वीच कैसलेस लेंदेन को बढ़ावा देने वा उन्हें डिजीटल एक कि पुदी जागुरुपता करना है परहें नरवदा सेवा यातरा मत्रिश सरकात द्Вारा नरवदा संड़क्षन कि कि संड़क्छन ऐसे पी धीशनवोक्त करने के और देश से चलाया गया विच्थ का सबसे बढ़ा नदी संड़कुन का अक्रम है नर्वधा सेवा याक्ट्रा इस कार्किरम का करम 11 दिसंबर 2016 अमरकांटक में निर्वधा नदी के दच्चें तट से हुआ तथा 15 मई 2017 को अमरकांटक में निर्वधा नदी के उत्तरी तट पर कार्किरम का समापन किया गया फिर बंधन योजना बंधन योजना 15 जुलाई 2019 को याद रखे बंधन योजना 15 जुलाई 2019 को मदपिदेश के आदिवासी बंकरों थे तुर्य योजना का सुपाराम बढ़वानी जिले से हुआ है योजना के तहत पहले चरण में बढ़वानी जिले के 500 आदिवासी हो बंकरों को स्चंदेरी महिस और बाग पेंट के विशिसक्षण द्वारा छह माही निसुल पिसीक्षण दिया जाएगा पिसीक्षण के बाद आधिवासी बुनकरों को राष्टिये और अंतराष्टी इस्तर का उत्पादन सुरू करने के लिए ग्रांड राष्टी भी उपलग्द कराई जाएगे ट्रा परवित करना है फिर है इंद्रा ग्रह जयोती योजना एक अपरेल 2019 से मत्पेश में ग्रीवी रेका से नीजे जीपन या पन करने वाली इस्थानीय निवासियों को सब्सिस्टी रेट में बिजली उपलब्द करवाना इसे योजना के अंदगा 100 यूनिट बिजली के बिल म में उब्भोकता को 100 रुपे देने होंगे ठीक है इंद्रा ग्रह जयोती है तरह मुकमंत्री यूगा स्वाविमान यूजना नौपरवडी 2019 से मत्पेश के स्थानीय निवासियों 21-30 आयू बर्स के इवां को आत्म निर्भर बनाने एवं बेवसाइक कोसल प्रिसिक्चन प पूर्थी के लिए बर्स में एक निर्धात अवधी तक इवां को साल तक यूजना रोजगार के उसर पिदान करना है परहे संभल यूजना ये 3 जुलाई 2018 से गरीवी देखा के नीचे जीवनयापन करने वाले परिवारों को इती महाए 200 रुपे की लागत से बिजली पिदान की जाएगी परहे अपनी बस सूत सिवा यूजना ये 23 जून 2018 से जवाहल लाल नहरू इस्टेडियम इंदोर से मद्पदेश की अपनी बस सूत सिवा अमरत यूजना के इंतरत प्यारम की गई ये बस सिवा मद्पदेश के 20 चैनेज सहरों में प्यारम की जाएगी परहे चर्णुपाद्व का यूजना 19 अपरेल 2018 सेंग्रॉली से सबारा मुगा है इसका तेंदुपत्त का संग्राकों को जूते एवं चपल उपलत कराना है ये तुए परहे सोभाग यूजना 22 देसंबर 2017 को गरीवी रेका से उपर जीवन यापन करने वाली परिवारों को माच 500 रुपी में विद्धुत कनेक्शन पिदान करना है फिर निसुल्क पार्ट फुस्तक यूना जून 2017 में सुरूं की कईगी कक्षा नौबी से बार्वी तक के विद्ध्यार्थियों को गड़ित बिज्ञान वाड़िक्चिक संबंदी पार्ट फुस्तके निसुल्क उपलत कराना है फिर निसुल्क साइकल पिदाय यूजना बस सोला सत्रे में उन ग्रामीड चित्रों में जहां सास किये विद्ध्याले नहीं है वह नौबी कक्षा में अध्यान विद्ध्यार्थियों को इस यूजना के यूजना अंत्रगत लाबान विद्ध किया जाएगा फिर ओजाला यूजना 30 अपरेल 2016 से नौबाट चमता के LED बलबों का बितरन करना है इसकित है फिर मुखमंत्री सो रोजगार आर्थिक कल्याड यूजना 15-16 से हुई शालू सिलिपीयों को रोजगार समर्थन से सम्मन देते है फिर अनुसूचित जाती राहत यूजना 2015 जो बैकती अपनी बिपन्यता अत्वा आसाहाई अवस्था के कारण संकट में होते हैं तथा तत्कालिंग रूप से विवाकिक की अन्य यूजनाओं का लाब पाने की अवस्था में नहीं होते हैं उन्हें इस यूजना से तुरित साहिता पिदान की जाती है फिर मुखमंत एवन पूंजी उपलब्द कराना है फिर मुखमंत्री यूगा उद्धिमी यूजना एक अगस्त 2014 को पैरम हुआ है फिदेश के सभी वर्वों को बिनिर्माड एवन सेवाचे से संबंदित और दोग इस्थापित करने के लिए बित्तिय साहेता पिदान करना है फिर मुखमंत्री आर्थिक कल्याड यूजना एक अगस्त 2014 से यह भी शुरूई है अनुसुचित जाती कि गरीवी रेखा से नीचे के हित गिराहियों को कम लागत के उकरण एवन कारसील पूंजी उपलब दिकराई आयती है फरे फ्लेट रेट यूजना एक अपरेल 2013 को किसानों को वर्स में दो बार 6 माई किस्तों ने 14 सो रुपे होस पावर वासिक बिजली के बिल का बुकतान करना दथा सेस रासी कवेंट राज सरकार द्वारा किया जाएगा फरे दीन बंदू यूजना जून 2013 से गरीव जीका से नीचे जीवन यापन करने वाले गहरेलू बोकताओं को विजली पिल के संबन्द में बकाया बिल की सरचाज रासी वितरन कम्पनियों द्वारा सेस रासी राज सरसन द्वारा बहन की जाएगी फरे महरसी वालमी की द्यारतियों को IIT, CLAT, NDA की पतियों की परीक्षाओं में सफल होने होकर इन संस्थाओं में प्रवेश लेने जीतु पच्चास अजार रोपी की रासी देने का प्रावद होना है फ्रे मुकमंत्री कौसल उन्यन फिसीक्षण के होज़ना दोजार बार है तेरह से फिरह आलम्मन योजना 23 अपरेल 2012 से राज के विद्ध जनों को मान सम्मान और आदर दिये जाने हीतु है फिरह मुकमंत्री तीत दर्सन योजना 3 सेप्टमबर 2012 से पिदेश के 60 वरस से अधिकायू के वरिश नांग्रेकों को उनके जीवन काल में एक बार पिदेश के बाहर के निर्धारित तीत स्थानों में से किसी एक स्थान की यात्रा के लिए राज सरकार सहायता दे थी है यह योजना रामिश्रोय की यात्रा से पैरम हुई थी फिरह मुकमंत्री मजदूर सुरक्षा योजना नवंबर 2007 से खेतिहार मजदूरों को प्यसावकाल के आउकास का मजदूरों के बच्चों को छात्यविती मात्यत्यवत्ता तथा बेटी की ववाह के लिए सहायता है उसे चमंदी थे पिरह दीन दयाल रोजगार योजना एक अपरेल 2004 से सुनुए सेफ्चिक बेरोजगारों को बैंकों से रिर्फ प्राप्त करने लितू मार्जिन मनी प्रांसे को सारीर गूप से निसक्त लोगों को समाज की मुक्धारा से जोड़ना एबं उन्हें हर दृष्टी से सक्चम बनाना है फिर संखनाद योजना 26 जनवरी 1997 से आधिवासी चेत्रों के विकास पित्रिया में विद्ध्यालेयों को सह भागी पानाना याद रखिए स लंखनाद योजना 26 जनवरी 1997 से तो यह थी हमारी मत्विदेश की जितनी मत्वून योजना है सब योजना है ठीक 2019 तक अबडेट है